अस्सलाम अलेकुम एक बार फिर से एक लॉंग नॉवल लेकर हाजिरे खिदमत हूँ हमारी आज की नॉवल एक डिफरेंट बेस है और बहुती इंट्रेस्टिंग और यूनिक स्टोरी है मैंने स्टोरी के कमसकम 200 पेजेस रीट की है और स्टोरी इतनी जबरदस्ट लगी है कि माशालला बहुत अच्छी लगी मुझे तो बहुत खुबसूरत स्टोरी है जब आप लोग सुनेंगे तो आप लोगों को बहुत पसंद आएगी हमारी स्टोरी का नाम है इश्क बद्दुआ जिसकी फर्माईश की है हमारी प्यारी प्यारी लिसनर रेड रोज ने स्टोरी सुनिएगा और अपनी राए भी सरूर बताईएगा चलिए बढ़ते हैं स्टोरी के जानिब मुंतहा सुल्तान वल्द सुल्तान अली हक महर 20 लाग सिक्के राजुल हक क्या आपको हाशिर सुद्धी की से ये निकाहा कुबूल है 14 साला मुंतहा सुल्तान सुर्ख और सुल्हरी लेबास में लिप्टी मेकप से भरे चहरे के साथ धीमी मुस्कुराहट किसम सामने लगे सफेद पर्दे की जानी एक नजर देखकर जट से सर को अजबात में हिलाया मुंतहा की बेताबी इसकी खुशी से जगमगाते चहरे से आया थी जैसे जरा सी देरी नजाने क्या नुकसान कर देती निकाहा कुवा ने इसकी हरकत पर हैरान होते दोबारा अपने अलफाज दोराए तीन मरतमा एजाब के बाद निकाह खुआ परदे के दूसरी जानी मौजूद माध्य पर बल सजाए और होटो को सकती से आपस में भेंचे 20 साला हाशिर हमदानी की तरफ बढ़े थे दुले के चेरे के तासुरात देखकर निकाह खुआ फिर से हैरान हुए थे जिन्दगी में पहली बार वो ये अनोखे तर्ज का निकाह करवा रहे थे जहां दुले के बज़ा दुल्हन हर दरजे खुश थी और दुल्हा आतिश फिशा बना बैठा था इसके होटों से खबूल है सुनते ही कहर आलूद निगाहें सिर्फ एक पल को मुंतहा के जाने बुची थी और अगले ही लम्हे वो नजरे फेर कया वो इसकी एक निकाह के लिए भी काबिल ना थी सख्त तासुरात लिए वो अपने बाप के साथ बैठा बरदाश्त के आखरी हुदूत को छू रहा था चहराहत दरजे गुस्से की शिद्दत से सुख हो चुका था सब की निकाहा बेसाखता हाशर हमदानी पर टिकी थी इधर भी निकाहा की रस्म अड़ा की गई हॉल में एकदम खामुशी चाग गई थी और सफेज जाली दार परदे की दूसरी चानी मौजूद मौनताहा की धरकन बड़ी थी दुलेह के निकाह नामे पर साइंग करते ही वहां मौजूद सब अफराद में बेसाखता शुकर का कलमा अदा किया और मौनताहा की टहरे पर मुस्कुराइट डौट गई थी एजाब खुबूल की रस्म के बाद आगाचान ने आगे बढ़कर हाशिर हमदानी को जबरदस्ती कले लगाया था इनके कले लगते ही हाशिर ने ऐसी बात कही थी जिसकी इन्हें उमीद नहीं थी इनके गिरफ बे साथ तर धिरीली पड़ी थी और चंद कदम पीछे हट गए थे सब बारी बारी हाशिर को गले लगा रहे थे और वो सपाट चहरल ये नहायद सर्दमोरी से एक बोच ज़दा फर्ज निभा रहा था मैंने निकाहा तो कर लिया आगर जान लेकिन इस बात की कोई गैरंटी नहीं कब मैं इस बंधन से खुद को आज़ाद कर लो और जिस दिन ऐसा हुआ मुझे कोई कस्म कोई वादा नहीं रोप पाएगा मैंने अपना वादा पूरा किया और ये वादा महस निकाहा का था जो आज पूरा हो गया अपने लाडले पोते की जिद वो जानते थे इसलिए उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया था लेकिन निकाह के चंद मिनिट बाद इनको अपना फैसला गलत लग रहा था सुल्तान अली आगा खान को खड़े देग कर इनकी तरफ आए बाबाजान बैट जाएं जानता हूँ आपकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है इनके कांदे से थाम कर सुल्तान अली ने इनके कुर्सी पर बिठाया था लेकिन वो नहीं जानते थे कि आगा जान की खुशी इनका लाडला भतीजा खत्म कर चुका है बेसाफ़ता एक इलतिजा भरी नजर हाशिर की जानी उठी थी लेकिन आकरचान ने खौफ से इन शोला बरसाती निगाहों को देखा जो मुलतां के हस्ते चहरे का पूर पूर जुलसा रही थी इसे एक निगाह ने इन्हें वक्त से पहले बुड़ा कर दिया बेबसी के आलम में वो कुर्सी पर धे से गए थे अरे रुको प्लीज खराब ना करना रुक जाओ प्लीज मारी ना करो जो कहोगी वो करूँगी पर उसे जाए मत करना देख मारी ना करना वरना भाई को शिकायत लगा दूँगी तेज कदमों से भागते हुए वो सीडियों से नीचे उतरी थी जब सामने एक तिवार नुमा वजूद से टकराई थी आंखों के आगे तारे नाश्टे देख और सर घूम गया मारीय तो ना जाने कब सामने मौजूद शक्स को देखकर गायब हो चुकी थी लेकिन उसे फसा गई थी अंदे हो क्या नजर नहीं बाकी के अलफास सामने मौजूद हाशिर को देखकर मूँ में ही रह गए थी अपनी मौत उसे सामने नजर आई थी दिल की धरकन बढ़ी थी इसको रूबरू देखकर रूम रूम महका था लेकिन अपनी हरकत की वज़े से सारी खुशी मलिया मेट हो गई थी नजरे उठा कर मुकाबल के चौड़े वजूद को देखा था जो सफेद शर्वार सूट में कंदों पर शौर डाले चहरे पर सर्द तासुरात लिए अपने सामने मौजूद हस्टी को ही देख रहा था मुकाबल को डरते डरते देखकर इसने वहां से फरार होने का रास्ता देखा था लेकिन आज इसको अपनी शामत पकी लगी थी किनाखों से इधर उधर देखकर वो जायपना तलाश कर रही थी जब इसकी भारी गंभीर आवास समाच से टकराई थी कभी तो सिरियस हो जाया करो हर वक्त की इशरार थी मस्तियां इनसान को लाइफ में कभी सिरियस नहीं होने देती इनसान की संजिद्गी मताना तुसे खुबसुरत बनाती है लेकिन शायद तुम्हे कभी समझ नहीं आएगा मुन्तहा यक्टक इसको देखे बिना इसकी बात पर गौर की बेसाखता इस बात में सरहलाया था अपनी बात कहकर उसे हाथ से एक तरफ होने का इशारा कर रुटा वो उपर सीडियों पर चड़ गया था मुन्तहा बेसाखता मस्कुरा कर इसकी पुष्ट देखती रह गई नजरों से उचल होती उसे अपनी बेख्तियारी पर हसी आई थी और मारिया की हरकत भी याद आई थी और तीखे चतुनों से वो मारिया को सज़ा देने के लिए इसके कमरे की जानिब बढ़ी थी कमरे में दाखिल होते इसने गुस्से से शौल कंदों से उतार कर एट जानिब फेंकी थी और वे साफता बालों पर हाथ फेरा था जितना वो इस लड़की की शकल देखने से गुरेस करना चाहता था वो इतना ही इसके सामने आ जाती थी और आज भी ऐसा हुआ था घर में दाखिल होते इसके शकल ही सबसे पहले नज़र आई थी अगजान आपके इस फैसले की वज़े से मैं उलच कर रह गया हूँ काश आप इस लड़की की किसमत आने के बज़ाए अपने अपार्टमेंट में वापस आया था लेकिन नजाने आगजान को कैसे भनक पड़ गई और रात ही इनका फोन आया था और उन्होंने हवेली आने का हुकम दिया था लाग बहाने बनाए लेकिन आगजान की महबबत के आगे वो हमेशा हाड जाता था और हवेली में दाखिल होते ही नापसंदीदा हस्ती से सबसे पहले सामना हुआ था नौकरी मिली क्या घर में दाखिल होती ये करख्त आवास जवेरिया की समाद से टकराई थी नहीं मिली एक लफजी जवाद देकर हिजाब को खीच कर उतार कर वो कमरे की जानी बढ़ गई जानती थी मैं तेरे नकरे अपनी मर्जी की मालिक है लेकिन मुझे जल्द जल्द पैसे चाहिए पीछे जारा बेगम के मगललजाद शुरू हो चुके थे ठक की आवाद से दर्वादा बन करके वो हैंड बैक बैट पर रखकर स्लीपर पाउं में पहनी कमरे से मुलहका वाश्रूम की जानी बढ़ गई थी कुछ देर बाद फ्रेश होकर बैट पर बैठे वो मुबाइल पर उखतलिफ कमपणियों के नाम सर्च कर रही थी जहां जौब के से लिए किसी वरकर की ज़रत थी जहां इसकी तालिम के मताबिक इसको नौकरी मिलने की चांस मुमकिन थे दर्वादा खुले एक कदरे बुटे से खट की लड़ग खिलती हुई रंगत की एक खूबसुरत लड़की अंदर दाखिलूई सुख घेरदाश अलवार के साथ छोटी कुर्टी नमा पमीस पहने सादा सी हुलिय में भी चांड का टुकड़ा लग रही थी जविरिया ने एक नजर उठा कर मायरा की जानिक देखा और दोबारा मुबाइल में मगन हो गई क्या हुआ बाजी काम बना बैट की पाइंती के करीब रुक कर पतली कमर पर हाट टिकाईस ने जविरिया से पूछा नहीं अभी तक नहीं समझा रहा क्या करू आज कल की रिमान के मताबिक मैं काम नहीं कर सकती और जो अमी तो बस हतेली पर सरसु जमाना चाहती है बाजी सबर रखो सब अच्छा अच्छा होगा अमी को मैं समझाओंगी बस तुम अपना काम जारी रखो मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ अहां ज्यादा मत सोचना वरना जानती हो न 19 साला मायरा जावेरिया को कहती दर्वाजे के जानी बढ़ी थी शुक्रिया और चीनी जरा हलकी रखना जावेरिया ने पिछे से हांक लगाई थी मस्कुराते हूँ पीछे मुरी थी जान दी हूँ मेरी प्यारी बाज़े आँख दबा कर कहती और मस्कुराते हूँ कमरे से बाहर निकल गई और जावेरिया दोबार अपने काम में मगन हो गई थी आगा अली हमदानी और शाजिया बेगम की तीन ओलादे हैं दो बेटे और एक बेटी बड़े बेटे का नाम सल्मान अली हमदानी था और बीवी का नाम फिर्दोस बेगम जिनकी तीन ओलादे हैं बड़ा बेटा हाशिर हमदानी था जो एंबिये करने के बाद अपना बिजनेस समाल रहा था इससे छोटा अशर हमदानी जो हाई स्टेडिय के लिए मुर्क से बाहर था और छोटी बेटी मालिया थी इससे छोटी थी मुंतहा सुल्टान नटखट जिल्ला की से भरपूर लड़की जिसका निकाह 14 साल की उमर में हाशिर हमदानी से हो चुका था आगा अली की बेटी तूबा हमदानी अपने हस्बेंड और एक बेटी शाइना के साथ लाहूर में मुक्यम थी और गाउं का रुक साल में एक मरतबा ही करती थी लेकिन हाशिर हमदानी से मिलने वो अकसर आवकात इसके अपार्टमें में आती रहती थी क्योंके वो भी बिजनेस के सिलसले में और कुछ हवेली के मामलाथ की वज़े से लाहूर में ही मौजूद था कमरे में दाकिल होते हैं इसने मारिया को ढुनना जाहा था अप्मी जान से प्यारी चीज़ अब भी इसके कबजे में थी मारिया शराफत से बाहर आ जाओ वरना तुम्हारे भाई से हुई बेज़्याती का बर्ला भी तुम से लूँगी जल्दी बाहर आओ वाश्रून बैट के नीचे और परदे के पीछे हर जगे इसने मारिया को तलाशा था लेकिन नजाने वो कहां गदे के सिंग की तरह गायब हो चुकी थी मारिया दोबारा वो उंचा चिल आई थी लेकिन साथ ही हाशिर की घर में मौजूद की याद आते ही जबान दातों तले दबाई थी उफ वो हिटलर दोबारा शूरू ना हो जाए खामुश ही अच्छी है लेकिन मारिया गई कहां कमरे में चारो तरफ नजर दोड़ा इसने मारिया को तलाशा जब अचाना किसकी नजर साइट टेवल पर पढ़े मुबाईल पर पढ़ी नजर पढ़ते ही आँखों में चमा कुबरी थी और दिमाग में शैतानी प्लान तयार था चलो मारिया ना सही इसका मुबाईल तो है ना थोड़ा सा उंचा बोल कर मुबाईल लिए वो तेजी से कमरे से बाहर निकली थी अलमारी में चुपी मारिया का सांस अटका था लेकिन बाहर नकल कर अपनी शामत नहीं बिलवाना चाती थी दम सादे वो मुंताह को कमरे से निकलते देख की रही सामने आकर वो इससे मार भी नहीं खा सकती थी कमरे में आकर इसने मुबाईल अलमारी में चुपाया और खुद आइने के सामने खड़े होकर अपना सौने हुए रूप को मजीद सवाला था पुरी एक महिने के इंतजार के बाद आखिर आप आ ही गए जानते हैं आँखें आपकी दीद की प्यासी हो रही थी शायद किसमत को भी रहम आ गया और आपको भेश दिया शेशे के सामने खड़े होकर वो दिली दिल में हाशिर से मुखातिब थी पिंक लिपेस्टिक से होटो को खुबसूरती बख़श कर वो बैट पर आकर चिट लेटी थी लबो पर मुस्कुरहाट वाज़े थी ख्यालों की दुनिया में जैसे कोई मुधर भरे गीत इसकी समाद में घोल रहा था जानते हैं हाशिर हवेली में आपके कदम रखते ही हवेली की किसमत जाँक जाती है नजाने क्या चादう है आप में हाशिर की हवेली के दरोदिवार भी मुझे आपकी मौदूदकी में खुश नाज़राते हैं जैसे सब आपकी दीद के प्यासे थे और आपके आने से इनको सुकून भरी बारिश हसीब हो गई बैट पर चिट लेटी हो ना जाने किस दुनिया में थी जब पानी से भरा जग किसी ने इसके उपर फेका था एक चीक के साथ हड़बरा कर उठी थी और मकाबिल मारिया को देखकर वो गुस्से से लाल पेली हुई थी आँखों का काजल पानी की वज़े से फैला था मारिया ये क्या हरकत है दान पीस कर वो जोर से चिल लाई थी मारिया बेसावता हंस्ती हुई उसे मज़ीद कुस्सा दिल आ रही थी मुबाइल लेकर आई थी ना तुम रूम से बदला तो लेना ही था मैंने अब भाई की मौजूगी में मुझे कुछ कह भी नहीं पाएगी मासुमियत के अजीम मिसाल जो बनना है मुन्तहा भावी ने भावी पर जोर दिये इसने मुन्तहा को मजीद चिड़ाया था रुको तुम्हें तो मैं पूछती हूँ सारी हालत खराब कर दी अब बचो मुझ से मुबाइल तो मेरे पास ही है हाशिर हमदानी की बहन हूँ सहानत विर्से में मिली है मुबाइल को मुन्तहा के सामने लहराए जबान निकाल कर वो मुन्तहा को हिरान कर गई ये तुम्हे कहां से मिला रुको तूम कमरे से बाहर निकल कर वो इसके पीछे लपकी थी लेकिन मारिया मेडम इसके हाथ नहीं आने वाली थी और बाहर जाकर वो कोई उल्टी सीधी हरकत करके हाशिर को मौका नहीं देना चाहती थी दोपहर के लेंच पर आज सब मौजूद थे सिवाए आफाक और निकाल के आफाक काम की सिलसले में कुछ दिन पहले इस्लमाबाद गया हुआ था कुछ हाशिर की मौजूद की में वो कम ही हवेले में नजर आता था और ये सिलसला पिछले दज साल से चल रहा था ना हाशिर आफाक का सामना करना चाहता था और नाफाक को हाशिर हम्दानी में कोई दिज्जस्पी थी तो आ ही गए वे रखुदार आगाजान के लाउंच में ताकिल होते ही हाशिर ठीमी मुस्कुराहट किसाँ आगाजान की जानी बढ़ा था और बेसाफ़ता इनके गले लगा मेरा बेटा गंदे पर धपकी देखकर आगाजान ने अपनी मुहबबत का इजहार किया था जी आगाजान सुबही आया था आप कैसे हैं और दादी जान खयाल तो रखती है ना आपका बस बेटा तुम्हारी दादी को बहुँआ से फुरसत मिले तो हमें देखे कि नाखों से शाजिया बेगम की जानित देखकर उन्होंने हाशिर को जवाब दिया जो सब के चहरों पर मुस्कान लाया था एक घूरी से नवाज कर शाजिया बेगम दो बारा फिर दोस बेगम की जानित मुद्दवज्य हुई आप बताओ क्या प्लैन है कब तक रुकोगे अगाजान ने हाशिर से इस तफसार किया बस अब लंज करके निकलूँगा कल जरूरी मीटिंग है और पहुँचते हुए शाम हो जाएगी लगता है अपने अगाजान को तुम इस उमर में दूर रहकर सताओगे जानते हो तुम्हारे और आफाक के बगर हम कितना अकेला महसूस करते है लेकिन तुम दोनों को अपने बिजनेस से फुरसत नहीं और वो अशर सहाब पांच साल हो चुके है लेकिन अब तक एक चकर भी नहीं लगाया अगाजान ने मस्मी खवगी से कहा आफाक के जिकर पर इसका चहरा एकदम सपाट हुआ था लेकिन अगाजान की मौजूदकी में वो अपने सर्द सपाट तासुरा चुपा गया कल सुबह जाएंगे आप बस अब कुछ नहीं सुनेंगे हम हाशिर के हाथ का सहरा लेकर वो टेबल तक आये थे और सरबराही कुर्सी पर बैट गये थे अगाजान जाना जरूरी है वरना मैं आपकी बात कभी नहीं टालता पहले वादा करो अगला वीकेंड हमारे साथ गुसारोगी फिर हम जाने की जाज़ा देंगे इस वक्त आगाजान रूठे वे छोटे से बच्चे लग रहे थे हाशिर बेसाखता मुस्कुराया लेकिन वहां मुंताह को आता देखकर लब भेंज गया सुक लेबास में चहरे पर हलका सा मेकप किये कानों में जूंकिया पेरों में स्टालिश सा खुसा पहने सहच सहच का सेड़िया उतरती वह हशिर के चहरे पर नाखवारियत का बास बन गई थी अस्सलाम उलेकुम हौल में दाखिल होते ये मद्धर भरी आवाज में इसने सब को सलाम किया और आगाचान के आगे सर जुकाया था बाबा की लाडो कैसी है आज सुबा से नजर नहीं आई जी आगाचान बस कमरे में पानी गिर गया था जो मुलाजमा के साथ उसे निकालने में मसरूफ थी चेयर पर बैटते वे और एक तीखी नजर मारिया पर डालेस ने आगाचान को जवाब दिया पानी कैसे गिर गया और आप इतनी लापरवा तो नहीं है जी बाबा वो बस एक खिस्यानी बिल्ली कमरे में घुस गई थी तो जग उलट गया बैट पर बिल्ली का लफ सुनकर मारिया महस पेट उताब खा कर रह गई बिल्ली कमरे में कैसे बुस गई उसे निकलवा कर बाहर फेको कही वरना दोबारा नुकसान कर देगी ख्याल करो अगाचान ने भी बिल्ली की शान में अच्छे खासे कसीदे पड़े थे जी अगाचान मैंने अच्छे से इसकी खातिरदारी की है अब वो बिल्ली मुझे तंग नहीं करेगी एक नज़र मारिया की जानीब देखकर इसने अगाचान को जवाब दिया अचानक नज़र हाशिर पर उठी जो इसके जानी भी मतवज़े था और सुक आंखों और सकती से लब भींचे उसे ही देख रहा था इसके देखने के अंदास पर बेसाफता मुंधा सट पटाई और पलेट पर नज़री जुकाई ये लो हाशिर बेटा मैकरोनी का बाउल चची ने इसके सामने रखा था जानती थी हाशिर को मैकरोनी पसंद थी इसलिए जब भी वह आता मुंधा खुद इसके लिए मैकरोनी बनाती थी लेकिन उसे खबर भी नहीं हो पाती नहीं मैं ले लूँगा आप बाकियों को पेश करें दो टोक अंदाज में कहता वो अपनी पिलेट में सालन डालने लगा जूविया बेगम का हाथ थमा था और बेसाफता मुंधा की जानिब देखा मा का चहरा देखकर मुंधा के चहरे की रंगा त्वीकी पड़ी थी लेकिन जूविया बेगम आंग के इशारे से उसे सब ठीक होने का इशारक दिया था जूविया बेगम जानती थी वो कभी इसके हाथ से कुछ लेकर नहीं खाएगा लेकिन हर मरतबा जब भी वो आता इसके खाते दारी में कोई कसर नहीं छोड़ती थी बेलोस चाहत थी इने हाशिर हमदानी से शुरू से उनका नाडला रहा था लेकिन नजाने दस सार पहले क्या वज़े हुई थी जो वो इनसे दूर होता गया हकीकत वो अब तक नहीं जान पाई थी सब खाने में मगन हो गए थे आउच अचानक मुंतहा अपनी जगे से उशली थी और पिलेट पर हाथ रखकर इससे पहले वो गिरती मारिया ने पिलेट को गिरने से बचाया और तंजिया मुस्कुराहाट के संग इसके जानित देखकर कुछ तेर पहले हुई बेज़ती का बदला लिया मुंतहा क्या हुआ है ध्यान से कुछ काट गया क्या मारिया की जुबान फिर से खुजली हुई जानती थी मुंतहा कुछ बोल नहीं पाएगी हाँ एक लेडी कौकरोश ने काटा है दान पिसकरस में धीमे से कहा क्या हुआ लाडो सब ठीक तो है अगजान ने भी परिशाने से मुंतहा की जानिक देखा था हाचिर भी एक नजर इसकी जानिक देखकर दोबारा अपनी पिलेट पर चुक गया जी अगजान सब ठीक है वो दरसल टांग पर कुछ काट गया है ध्यान से बेटा देखो क्या काता है कुछ नहीं अगजान आप खाना खाए मैं ठीक हूँ दोबारा चेरवा बैट कर वो हाथ को मसलती खाने की जानी मतवज़ हुई मारिया से बदला लेने का बात में सोचा था अम्मी मेरी काफी कमरे में भिचवा दीजीगा मैं कुछ देर आराम करना चाहता हूँ मुंतहा की माजूदकी उसे नागवार गुजरी थी और कुछ इसकी मस्कुराहाटर उट पटांग हरकते उसे जिच कर रही थी मजीड बैट कर वो अपना जब्द का इंतिहान नहीं ले सकता था काफी का कहता वो बिना किसी की सुने कमरे की जानिब बढ़ गया मुंतहा की नजरों ने दूर तक इसका पीछा किया था हाशे भी जानता था उसे ही देख रही होगी लेकिन नफरत की इंतिहा पर पहुंचा वो इसकी जानी देखना भी नागावार गुजरता था उसे सिद्धी की एमपाइर के आगे खड़ी वो अंदर जाने की हम्मत मुझतमा कर रही थी सिल्वर हिजाब के हाले में दमकता हुआ खीरा लग रही थी गिलास जोर धाकिलती वंदर दाकिल हुई थी के जोरदार तसादम सामने से आते शक्स से हुआ हाथ में पकड़ी फाइल जमीन बोस हुई इससे पहले वो भी गिरती मकाबल शक्स में बाजु से थाम कर इसको गिरने से बचाया मिस ध्यान से कहीं चोट तो नहीं लगी मकाबल का शिरी लहजा जवेरिया को हिरान कर गया घनी पलकों की बाड़ उठाकर मकाबल शक्स को देखा वजाहत का आला नमुना बलेक कोट और जिन्स में मलबूस गंदमी रंगत और घनी मूचे अनाभी लबो पर एक हाला डाल कर इन्हें चुपाये हुए थी जवेरिया की नजर उठकर जुकी न पाई मकाबल शक्स ने अबरूच का कर इसको देखा जैसे कहरा हूँ क्या देख रही हो मकाबल की हरकात से सट पटा कर वो पलकी ढुकाये लरस्ते लबों से सौरी बोल गई फाइल उठाने के लिए नीचे जुका जब वो भी साथ जुकी बुकला ठर नदास से वाज़े थी मिस हसीना मुझे एक बात बताए क्या आप यहां जॉब के सिलसले में आई है फाइल इसके हाथ में पकड़ाता वो उठा और इससे सवाल किया जी उंगलिया चुटकाती जवेरिया की मुझे बेसाकता जी निकला मुकाबल इसकी हरकात और सकनात को देखने में महु था लगता है इस हसीना की दाल यहां नहीं गलेगी भाइसाद ने तो एक जटके में बाहर निकाल देना है दिल में सोचते हैं वो इसकी जानिब देख रहा था मिस उंगली की इशारे से इसने नाम पुछा जी जवेरिया ओ जवेरिया ना इसने मुकाबिल के लब लहजाओं से फिलर्टी नेचर का लग रहा था लेकिन इसका हुलिया किसी सोबर इनसान का पता दे रहा था जवेरिया को इसके बड़ताओं की फिलाल कुछ समझ नहीं आ रही थी सो मिस जवेरिया नौकरी मिलना तो यहां नामम्किन है क्योंकि यहां सिफ मेल वरकर है फीमेल इंपलाई की यहां कोई जगे नहीं मुकाबिल की बात सुनकर इसके चहरे पर मायूसी नुमाया हुई थी लेकिन सर मैं बहुत उमीद के साथ आई थी मद्दम से लहजे में बोली थी हाँ वो तो आपके चहरे से वाज़े है अगर मैं आपको कोई ओफर करूँ तो क्या मान जाएगी आप मुकाबिल की बात सुनकर जवरिया को खत्रे की घंटी का हिसास हुआ वैसे आप कौन है जो कबसे मुझे हिदायत दे रहे है क्या मैंने आपसे मदद मांगी थी या आपसे पूछा के यहां जाब मिलेगी या नहीं आप होते कौन है मुझे ओफर करने वाले जवरिया इसकी ओफर सुनकर गुसे से पागल होकर नौन स्टाप शुरू हो गई मुकाबल शक्स सीने पर हाथ बांदे इसकी जानित देखे आराम से इसकी बाते सुनने में मगन था जवरिया को इसकी हरकते जच कर रही थी मुकाबल पर किसी बात का असर ना होता देखकर वो यगदम चिलाई थी मैं आपसे कुछ कह रही हूँ मिस्टर हमदान सिद्धी की नाम है मेरा और इस कंपनी का ओनर हूँ और कुछ जानना है आपको मिस्स जवरिया अब रूचका कर इसने जवरिया को देखा ओनर? सरगोशी सी इसके मुझ से निकली थी और अपनी बद जुबानी का शिद्दत से हिसास हुआ था I'm sorry खबर जारा बेगम के गोश गुजार की थी हाँ पता है मेरे साम नहीं निकली है और चाय नाश्ता करवा कर भेजा है इतनी फिकर होने के बावज़ुद भी हर वक्त उसे खरी खरी सुनाती रहती है मुझे शक होने लगा है कि वो आपकी सगी अउलाद है भी या नहीं छोटी सी तीखी नाख चड़ा कर इसने जारा बेगम को हसने पर मजबूर किया था चल पकली लाडली बेटी है वो मेरी बस जब घर के हालात ऐसे हो जाएं तो तुल्खी खुद बखुद आ जाती है पाच मेहने हो गए है इस महले में आए हुए लेकिन अब तक कोई काम धंदा नहीं मिला घर की हाला दगर्गू हो गई है तुल्खी तो खुद मिजाद का हिस्सा बनेगी तु बता तेरा काम बना जारा बेगम ने दोबारा मायरा की जानी मुतवज़ हुई थी बस कुछ दिन और अम्मा अभी कोई जवाब नहीं आया दोबरा जाओंगी तो ही काम बनेगा अम्मा सुर्ख लबों से सुरीली आवाज और कुछ मन पसंद बात सुनकर जारा बेगम ने से बाजों में दबोचा शाबाश मेरी बेटी जड़की को वो एक सेकंड के लिए भी अपने सामने बरदाश नहीं कर सकता था इसके साथ पुरी जिन्दगी कुजाना इसके लिए नामुम्किन था मुन्तहा नफरत है मुझे तुमसे और इतनी नफरत है कि अलफाज में इनका बया नहीं है तुम्हारा इसा अजना सवरना यह हसना खेलना सब बहुत अजीब है क्यों हो तुम ऐसी अगर तुम्हें एक भी खुबी मेरे मेयार की होती तो तुम्हें मैं अपना लेता लेकिन तुम्हारी हरकते और जूबिया बेगम की बेटी होना तुम्हारा सबसे बड़ा जुर्म है अब इस नफरत को तो तुम्हें भुगतना ही होगा दो-दो जुर्म तुम्हारे हिस्से में आते हैं और मेरी जिन्दगी में ऐसी लड़की की कोई जगे नहीं सिगरेट सुलगाए वो गहरे कश लेने में मगन हुआ जब बहार लॉन में मुंतहा भागती भी नज़र आई थी जितना वो इससे दूर भागता था इतना वो इसके सामने आती थी चहरे के अजलात तने थे डिलिंग पर हाथ की गिरफत सक्त हुई थी जटके से मुड़कर गिलास मुंड़े जोर से बन करके वो अंदर आया था नीचे लॉन में मौजूद मुंतहा ने रूम की जाने बहुत उमीद से देखा था लेकिन वहाँ कोई नहीं था आंखों की जोद बुझी दिल एकदम उचाट हुआ और वो अंदर की जानी बढ़ी थी जब मारिया की आवाज इसके चहरे पर दोबारा मुस्कुराहट की वज़े बनी थी दोबारा इसकी जानी मुतवज़े होकर वो इसके पीछे भागी थी सिगरेट को जूते तले मसल कर वो वाटरॉप की जानी बढ़ा और बिलेक शर्ट के साथ कैमिल पैंड चूस किये वाश रूम की जानी बढ़ा इस वक्त शौवर ही इसके दिमाग की गर्मी को कम कर सकती थी यहां रुकना इसके लिए वह बाले जान लग रहा था फिरदोस बेगम कमरे में काफी का मंग लिये ताखिल हुई लेकिन कमरे में हाशिर की गयर मौजूद गी देखकर हैरान हुई लेकिन वाश रूम से पानी गिरने की आवाज ने ने अपनी जानी मतवज़े किया था जानती थी गाओं के माहों से इसे बहुत उप्तावट मैसूस होती थी पुरी दिन में कमस कम तीन मरतबा तो वो शावर जरूर लेता था एक दिन से ज़्यादा उसे हवेली में रुकना पसंद नहीं था कुछ देर बाद वाश रूम का दर्वाज़ा खुला था टौवेल गर्दं के गिर्द डाले वो बाहर आया था जब फिर्दोस बेगम को देखकर चहरे पर मुस्कुराहाट आई ड्रेसर के आगे खड़े होकर गिले बाल ब्रश किये और वापस फिर्दोस बेगम की जानी बाया काफी लेट काफी लेकर आई है जानती भी है कि जल्दी पीनी का आदी हो फिर भी आप इतना लेट आई नरोटे परंसे कहता वो फिर्दोस बेगम के चहरे पर मुस्कुराहाट लाया काफी का मंग बेसाफता लबों से लगाया खुश जायका काफी और कुछ देर पहले लिए शौवर ने तनी आसाब पर अच्छा असर किया था तुम्हारी काफी ही बना रही थी कि मुंताहा ने बुला लिया और ऐसा बात तो में लगाया कि काफी का ही भूल गई फिर सजा के तो पर इसे ही बनवाई बहुत प्यारी बच्ची है घर भर की रौनक रोते हुए को भी हसा देती है बस अब जल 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 इस पोर्शन की भी रौनक बन जाए फिर्दोस बेगम अपनी दुन में ही बिना हाशिर की जानी देखे बोलती चली गई जाएकेदार काफी एकदम कड़वी लगी थी और मक पर गिरफ्त मजबूत हुई मुँ में मौजूद काफी बाहर उगलने को दिल किया लेकिन फिर्दोस बेगम के सामने उनको य उल्टी हरकत करके इनका दिल नहीं बुरा करना ठाता था अमी मुझे तेर हो रही है फिर शाम का अंधेरा फैल जाएगा और आगाजान जाने नहीं देंगे इसलिए बस मैं अब निकल रहा हूँ अपना ख्यार रखिये काफी कमक टेबल पर रखकर वार ड्रॉप से जरूरे चीजे लिए वो पैन की पॉकित में रखता फिर दोस बेगम की जानी बाया और माते पर लब रखे थे फिर दोस बेगम बेसाफता खफ़ा होती दूर हुई हर वक्त हवा के गोड़े पर सवार रहते हो तुम्हारे बाबाजान इतना इंतजार करते रह जाते है लेकिन तुम बस बिजनेस की सोचते रहते हो कुछ अपनी माबाप का भी खयाल कर लो बोलते हुए बेसाफता आँखों में नमी आई थी अम्मी मेरी प्यारी अम्मी इधर बैठे बस कुछ दिन फिर इन्शालला सब शिकायत दूर कर दूँगा अभी जाना जरूरी है वरना जरूर रुकता प्रोजेक हाथ से निकल गया तो अच्छा खासा नुकसान हो जाएगा हाथ थामे वो कहता हुआ फिर्दोस बेगम को मासूम बच्चा लगा था अच्छा ठीक है अगले बार मैं कुछ सुनूंगी नहीं पूरा एक हफ़ता मेरे पास रहना है कान खोल का सुन लो ओके ओके हाथ को चुमे वो उठा था और सफनी बैग लिए फिर्दोस बेगम के साथ बाहर निकला काफी कमग अपनी बेकद्री पर टेबल पर ही रह गया जिसकी सिर्फ एक ही सिप ली गई थी आगाचान से मिलकर वो अपनी सया प्राडो की चानी बाहर था और मिरर से फिर्दोस बेगम को देखता गाड़ी में सवार हुए हैवेली के कदादम गेट से बाहर निकला था उपर लास्ट कॉर्णर की विंडो से सया आखें बिना पल के जपकाए इस सया प्राडो को नजरों से उज़र होने तक देखती रही थी कमरे का दर्वाज़ा धीरे से खोल कर अंदर आई थी और कमरे में फैली कलोन की खुश्बू को सांस खीच कर रगो पे में उतारा था सुकून की एक मीठी लहर अपने अंदर उसे महसूस हुई थी साइट टेबल पर कॉफी का भरा कब देखकर आँखों की जोद बुजी थी जानती थी वो कभी इसके हाथ की कॉफी नहीं पियेगा लेकिन कब पर बनी पारीक लाइन बता रही थी कॉफी के चन घूट लिए गए है लाइट लिपिस्टिक से सजे होंटों पर मुस्कुरहाट आई थी आगे बढ़कर साइट टेबल से ठंडी करवी कॉफी के मक को वो लबों से लगा गई और चन घूटों में वो काफी खत्म कर चुकी थी आपकी छूई हुई चीज को जाए कर दू नामुम्किन है हाशिर बेशक वो चीज मेरी नापसंदिदा ही क्यों नहाँ जिस चीज पर आपके हाथ लग जाएं वो मेरे लिए एक नायाप शेय से बढ़कर हैसियत रखती है बेशक वो ये करवी कॉफी ही क्यों नहाँ आपकी तीखी नजर भी मेरे लिए अबरे महबत है महबत की हर हद को पार कर जाऊंगी मुंतहा सुल्टान हूँ महबत में फना होने वाली और लगता है किसी दिन फना ही हो जाऊंगी आपकी महबत में एक नजर की मतलाशी हूँ मैं बस और जिस दिन आपकी प्यार भारी नजर मुछ पर पढ़ी समझ जाना मुंतहा सुल्टान आपकी दासी हो गई और इस दिन का मैं शिद्दत से इंतजार करूंगी कमरा समिटते हुए मुसलसल हाशिर को सोचती रही और हर एक चीज को अकिदत से सुच छूती वो इन बेजान चीजों को मौतबर कर रही थी क्या हुआ है हमदान और ये बहस कैसी है और मिस आप कौन है 28 उमर के करीब वो शक्स हमदान की खुबसूरती को भी माद दे गया था लंबा कद गहरे भुरे बाल इस पर सुर्मई आंके वजहात तो लगता था इस शक्स पर आकर खत्म हुई थी भारी मतनासिब पुरकशिश सरापा और चहरे पर फैला रॉब अर दबदबा उसे सबसे अलग बना रहा था जावेरिया को लगा था वो दो हसीन मर्द की खुबसूरती की मकाबले में उलच गई है कौन जादा खुबसूरत है और कम कौन कम जावेरिया को समझ नहीं आया था हुंको की तरह मुँ खुले वो इस शक्स को देखती रह गई, मकाबल की नजर भी इस पर उठी थी, लेकिन इसमें नागावारियत थी और जवेरिया को पहले बार किसी की नजर ने उलचाया था, पहला मर्द था, जिसके आँखों में इसके लिए सताइश के बजाए नागावारी थी और जवेरिया को यही चीज मतासिर कर गई, ओ भाई, आप मिटिंग से फिरी हो गए, मैं कबसे आपका वेट कर रहा था, एकदम हमदान आगे बढ़कर इस शक्स से बगरगीर हुआ था, तुम कब आए और ये कुछ नहीं भाई, जॉब के सिलसले में आई थी, मिस जवेरिया नाम है इनका, हमदान ने जवेरिया का तारुफ करवाया, तुमने इने बताया नहीं कि यहाँ फीमेल वर्कर अलाउ नहीं है, मुकाबल शक्स ने माते पर बल डाले, हमदान को कहा था, लेकिन जवेरिया की जानिंग तो बार न नजर भी नहीं डाली थी, भाई बता दिया है, इनफ मिस जवेरिया, आप मेरे भाई पर इजाम लगा रही है, जानती है कि इस कमपनी के ओनर है, और जब इन्होंने कहा कि इस कमपनी में मेल वर्कर अलाउ है, तो आपको बहस की ज़रत नहीं, और आप भी, आप यहां खड़ी है, इनफेक्ट आपको यहां से चले जा काजान भाई, आपने तो कुछ जादा ही सुना दिया लड़की थी, बेचारी, आराम से बात कर लेते, लेकिन आपके दिल में तो औरत के लिए जरा भी रहम नहीं है, कठोरे बहुत, पता नहीं मेरी होने वाली भावी का क्या बनेगा, जिसका अभी कुछ अता पता भी नह रहा है, बक्वास बन करो, आफिस है ये, क्यों एम्पलाइस को फिरी होने का मौका दे रहे हो, मस्मी खवगी से कहता हूँ, हमदान को मस्कुराने पर मजबूर कर गया, भाई या आपका डाटना भी किसी हसीना की तरह प्यारा लगता है, आपका कोना दबा कर कहता, वो गा काजान की दार देने वाली आदब सिवा अच्छी तरह वाकिफ था, समझदार हो गए हो पहले से, और शायद मेरी जहानत की वज़े से मुम्किन हुआ है ये सब, पंधे पर ठकी दे, इसने हमदान को चड़ाया, भाई, अब ऐसा भी नहीं है, खैर में चलता हूँ, बाद म पे अपने होट और यकदम बाहर निकला, काजान इसकी हरकत पर सट पटाया और इड़कित देखा, लेकिन सब काम में बिजी होने की वज़े से नहीं देख पाये थे, लेकिन अगर आज देख लेते, तो सब के लिए हैरत का मुकाम होता, कि इनके खरूस बॉस भी मुस्कु जिन्हें वो पलके जपक जपक कर बाहर निकलने से रोक रही थी, हमदान तेजी से इसके करीब आया था, देखो अंदर जो भी हुआ, इसके लिए मैं माजूरत चाहता हूँ, लेकिन तुमने मेरी ओफर नहीं सुनी, तो मुझे एक उस्सा आ गया, वो तो खेर मैं अब चाहते हैं, और आपको क्यों लगता है, मैं आफर को मानूगी, और आप इतने पुर्यकीन कैसे हैं, माथे पर बल डाले इसने पुछा, बस मेरी छटी हिस मुझे कुछ इशारे दे रही है, और यकीन की बात मत करे, हमदान सिद्धी की नाम है मेरा, और जहानत विर्से में म मिस्टर, अब आप अतनी हद पार कर रहे हैं, आप जो भी हैं, मुझे आपके बारे में नहीं जानना, और मैं जा रही थी, लेकिन आप मेरे पीछे आए, अंदर तो मैं आपको कुछ नहीं कह पाई, क्योंकि वो जगे आपकी मल्कियत थी, लेकिन ये सड़क आपकी मल्किय नहीं है, और ना मैं यहां अपनी जुबान डोक सकती हूँ, यहां मैं आपको सुना भी सकती हूँ, और चाहूं तो इन आते जाते लोगों से तो में मार भी पड़वा सकती हूँ, अपसे तुम का सफर इसने मिंटों में तै किया था, पैन की पॉकिट में हाट डाले, अप आपको मेरी बात का असर भी हो रहा है, यह नहीं, मैं आपसे कुछ कह रही हूँ, आपको सुना नहीं दे रहा, क्या तुम मुझसे बात कर रही हो, और क्या कह रही हो, जरा दोबारा कहो, मकाविल की बात सुनकर इसका गुसस सात्वे आसमान पर पहुंचा था, मतलब इसकी में जिप खोल कर इसने अपना कार्ड इसमें डाला था, जवेरिया इसकी हरकत पर हका बक्का रह गई, इससे पहले जवेरिया कुछ समझती, वो अपना काम कर चुका था, मतलब इतनी चाला कि इसे इसने कार्ड बैग में रखा कि कुछ समझी नहीं पाई, कि हुआ क्या इस के साथ, ये कार्ड मैंने तुम्हारे इस बैग में डाल दिया है, अब मैं चलता हूँ, मेरा काम खत्म हुआ, माथे पर दो उंगलियों से सलूट करता, और अपनी सिविक की जानी बढ़ा था, इससे पहले जवेरिया कुछ बोलती, वो एक जटके में इसके पास से सिविक से भगा कर ले गया, जवेरिया चंद कदम पीछे हटी, उसे जाता देखती रह गई, सीडी प्लेयर आउन करने के लिए वो जुका था, जब इसकी नजर पैसेंजर सीट पर गई थी, हाशिर की आँखों में बेसाफता तनफूर आया था, कारी को साइट पर रोकर इसने वो रुमाल उठाया था, सफेद रंग का तहे किया हुआ रुमाल जिस पर हम के दो लफ्स मुक्तलिफ रंगों के धागों से लिखे गए थे, रुमाल की खुबसूरती में इन रंगों ने चार चान लगाये थे, रुमाल को उठाकर इसने बेसाफता उसे खोला था, और वो हैर रह गया था, इसके चारों कोनों पर ऐसी ही नाम के खुंदा था, खुबसूरती से लिखे और दो लफ्स अपनी तरफ मतवज़े कर रहे थे, लेकिन हाशिर को इसमें कोई दिच्चस्पी नहीं थी, मुंतहा हर मर्तबा तुम मेरा सुकून बर्बार कर देती हूँ, रुमा रुमाल राख की शकर इख्तियार कर गया, और उसे यगदम ऐसा महसूस हुआ, जैसे इसने मुंतहा की महबत को राख किया हो, यगदम सुकून की लहर महसूस हुई थी, इतनी सी हैसिया थे तुम्हारी मेरी जिन्दगी में, एक राख की मानिन हो तुम मेरे लिए, इस तुम्हारी भी कोई वकत नहीं, कोई एहमियत नहीं मेरी जिन्दगी में, वारी को दोबारे स्टार्ट की, वो अपनी मन्जिल के जानी बरवादवा होता हुआ, और मुंतहा की महबत से बने रुमाल की राख बिखर गई थी, सिद्धी की मेंशन में समरीन बेगम अपने द रकी की उची मन्जिल पर पहुंचाएं था, छोटा बटा हमदान सिद्धी की, बड़े भाई जैसी वजाहत और जहानत लेकिन आदात वो हरकात सबसे अलग, गाजान के साथ बिजनिस में बाकाइदा हाथ बटाता था, लेकिन शौक बहुत अनोखे थे, कलब जाना, की तरह अदा करता था, गाजान सिद्धी की, जितना रड़किय से दूर भागता था, हमदान सिद्धी की इन्हें इतना ही करीब लाता था, लाग बुराया सही लेकिन बाई की दिल से इज़त करता था, और अपने बाई के लिए मरने मानने को तयार रहता था, दोस्तों में वो मामाज बॉय की बजाय, भाईया या ब्रोदर्स बॉय के नाम से मशूर था, और इस नाम पर बहुत फकर महसूस करता था, भाई से बढ़कर, शायद इसकी जिन्दगी में कुछ नहीं था, कब आ रहे हूँ वापस, चानते भी हो, तुम जब तक तुम वापस नहीं क्या हुआ, कौन आया है, और आप चीखी क्यों, दूसरी जानी मौजूद अशर ने वेताबी से पूछा था, मारिया को देख चुका था, लेकिन जान कर अंजान बना था, है एक खिस्यानी बिल्ली, जिसे दूसरों को तंग करने के अलावा कुछ नहीं आता, मुन्तहा भी फौरन बदला लिया, बिल्ली रूम में कैसे आ गई, मुन्तहा, और अगर आ गई है तो उसे बहर निकाल कर फिंगे, अशर ने शरारा तामेज लहचे में कहा, भाई, यगदम उची थी, ओ, ये तो मारिया है भाबी, बिल्ली कहां चली गई, अशर ने मारिया को चड़ाया भाई, आप भाबी के साथ मिलकर मेरी वाट लगाना चाह रहे हैं, मत भूले, कि फिर आपने शाहिना का भी मुझसे पूछना है, मारिया ने भी हिसास बराबर किया, मारिया सुदर जा, मुन्तहा ने कंदे पर हलका सा थपड रसीद किया, कोई बात पेट में भी रख लिया मंतहा महस उसे देख कर रहे गई, अशर के सामने उसने कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा, किस वक्त मीटिंग है, मिसरीबा, तेजी से ऑफिस के जानिब जाते वे इसने अपनी सेक्रेटरी से पुछा था, सर दस बजे, पीछे पीछे चलते इसने अपने बास को जवाब द दिया, और अपने बास की सादत से वो शुरू से नाला थी, कभी भी आराम से बात नहीं करते थे, हमेशा हुआ के गोड़े पर सवार रहते और बाकी वरकर को भी हर वक्त एक्ट्यू रखते थे, मिसरीबा, मुझे आज के शेडूल की सारी इंफॉर्मेशन चाहिए, और अजास सहाब को ऑफिस में भीजे, चेयर पर बैठते वे इसने अरीबा को जाने का कहा, और खुद फैस देखने में मगन हो गया, फुपो, आप कब आई? अपार्टमेन में दाकिल होते ही, शदीद हैरत का जटका लगा था, तूबा वेगम शाइना के साथ लाउन मौजू और टाइट चीन्स पर शाट, शाट पहने शाइना, एलसेडी पर मूवी देखने में मगन थी, जब हाशिर की आवाज सुनकर इसके जाने मतवच्च हुई, तेजी से उठकर इसके करीब आकर इसने हाशिर का हाथ थामा, हाई हाशिर, तुम आ गए, जानते हो, मैंने तुम बहुत जिम्मेदार हो, इसलिए मैंने फोन करना मुनासिब नहीं समझा, और सिधा यहीं आ गई, और कुछ शाइना भी उदास थी, वो भी जिद कर रही थी तुम से मिलने की, तुबा वेगम ने तफसीली जवाब दिया था, अच्छा किया, आप आ गई, मैं फिरेशो कर आता हूं और फिर खाना ले आओंगा बाहर से, एक नजर इसने दमक्ती वी शाइना पर डाली और कमरे के जाने बढ़ा था, शाइना की नजरे तो हाशिर से हटने का नाम नहीं ले रही थी, तुबा बेगम की घुरी को भी नजर अंदास किये, वो एक टक हाशिर को देखन में माहर है वो, और एक तुम हो, जिसको महत सजने समझने के अलाव कुछ भी नहीं आता, निकल गया ना हाशिर हाथ से, तो अकल ठिकाने आ जाएगी, ओफ कमाउन माउम, आप बेफिकर रहे, हाशिर को मैं कभी इस मुंतहा का नहीं होने दूंगे, जितना जहर आपने और म बेगम के चहरे पर मुस्कुराहट की वज़े बन गई थी, आज का हजीब वाकिया इसके हवासों पर अब तक सवार था, गायब दिमागी से बिना जारा बेगम की बातों पर ध्यान दी, वो सीधा कमरे में अंखुसी, मायरा भी किचन से उसे जाते ही देखती रह गई, जल बेठी है, क्या आज भी जॉब नहीं मिली, अपने ध्यान में बेठी वो मायरा की बात नहीं सुन पाई, आपी, इसने दोबारा पुकारा, और एक हाज से एक अंधा हिलाया, हाँ, हाँ, क्या हुआ, एक दब हडबरा कर वो एक खवाप की कैफिया से जागी थी, मुझे तो तेजी से बाहर की जानी बड़ी, सेहन में महले की कुछ मौज़िस अफराद जमा थे, और जारा वेकम को मवसला बक रहे थे, कहने को तो मौज़िस अफराद थे, लेकिन हरकतों से वो जाहिल लोग थे, जिन्होंने दूसरों के घर जाकर परिशान करना पसंद था, देख बुरिया, दो हफते से मैं तेरे घर का चक्कर लगा रहा हूँ, रोज आगे पर टरखा देती है, मुझे मेरा किराया चाहिए या तो मेरी शर्ट मान, या फिर मुझे किराया देते, आकिन साहब महले के कुछ मौज़िस लोकों को लिए, आज फिर जारा बेगम की घर जमा रिष्टे में वो मायरा जवेरिया के सोतेले मामु थे और सुलुक भी इनका सोतेले जैसा ही था, मामु आपको कहा तो है, एक हफते का वक्त दे, आपको किराया मिल जाएगा, लेकिन आपकी शर्ट मेरी मा कभी नहीं मानेंगी, और ना मैं कभी मानने दूंगी, आप बस य हफता दे, हमें आपको आपका गिराया मिल जाएगा, और जाएग यहाँ से, एक दम जवेरिया उन्ची आवाज में चिलाए थी, आकिल साभ कहरा आलूद नजरों से जवेरिया को जैसे सालिम निगलने को तयार थे, मैं कह रही हूं जाएग यहाँ से, आकिल साहब को साथ निकलते चले गए जारा वेगम बे साखता तक्त पर बढ़ी थी माईरा फॉरं किचन में पानी लेने भागी थी और जारा वेगम के करीब आई थी परेशानी हर दर्जे बढ़ गई थी एक नौकरी की टेंशन और दुसरा आज का हुआ हाथसा जारा को हलकान कर गया था ब्लेक टी-शिर्ट और ब्लेक की ट्राउजर में और आम से हुलिये में भी शाइना की दिल की धरकन बढ़ा गया था हाशिर आएं खाना खाले मैंने खुद बनाया है आप इस वक चल्दी में थे इसलिए मैं बताना भूल गई कि मैंने खाना बना लिया है तो बावेगम इसकी चाला की पर हैरान रह गई थी लेकिन मैंने तो खाना ओर भी कर दिया है और तुमने क्यों तकल्लुफ किया अब इसका क्या करूँ पुपू आप मना कर देती शायना को आपने भी नहीं बताया अरे बेटा आपको तो पता है ना खाना बनाने में शायना बहुत तेज है मैं मना करती रही लेकिन इसने की जानिक देखे, खाने की जानिक मतवज़ हो गया था, दिन में मुनतहा शाम में रिशाइना, हाशिर को आज का दिन ही बुरा लगा था, कौफी का कहता वो कम्रे की जानिक बढ़ गया था, मारी एक बात बताओगी, क्या महपत में इजहार जरूरी होता है, और तुम इस पर आवाज सुनकर सर उठाया था, क्या बोल रही हो, मैं समझी नहीं, कैसा इजहार और कैसा यकिन, कुछ नहीं, तुम बस खाने पर जोर रखो, आफाग भाई को किसी दिन कोई हसीना ले उड़ी तो देखती रह जाओगी, सलाद अचानक मारिया के हलक में फसा था, मुनतहा क वक्तन-फौक्तन करते रहते हैं, वो यकीन लहट में कहती हो, मुनतहा के चहरे पर मुस्कराट लाई थी, अपने भाई की किसमत पर उसे बेसाखता रश का आया था, आप बस अपनी फिकर करो भाबी जी, लाला का कही दिल किसी पर कुर्बान न हो जाए, वैसे भी, आपको कभी सोच समझ करना बोलना, हमेशे जब भी बोलना, उल्टा ही बोलना, हाशिल लाक ला तालुकी का इजहार करें लेकिन वो मुझे कभी धोका नहीं देंगे, खुद से बढ़कर यकिन हैं, चाते बहुत हैं मुझे, लेकिन बस इजहार नहीं करते, शार्वा जानते नहीं कि इनका एक इजहार मेरी बेचैन डूह को करार पहुचाएंगा, मारिया इजहार एक खुद जैसा है, जो लफजों के जरी बेचैन दिल को पहुचाया जाता है, इजहारी तो महबत को पहली कड़ी है, जैसे खुद की जरुद जिसम को होती है, इसी तरह महबत को भी इजह कि जरुत होती है जो बेचैनी में राहत का काम करता है लेकिन मेरे बेचैन दिल का सुकून ना जाने कहां है कब इस वेताब दिल पर हाशिर की महबत के चनल अलफाजों की ठंडी फुवार पड़ेगी बेसाक्ता सोचती हो इर्दिकृत का मनजर भुला बैठी थी आह यकदम बाजो पर चुबन का हिसास हुआ था कहां को गई भाबी जी लाला कली गए हैं इतनी जल्दी वापस नहीं आने वाले अभी से दीद की राहों पर ना चलो भाबी जी दीद के लिए भी एक महीना इंतिजार करना भूगा बाजो पर चुटकी काटकर मुंतहा को छिर्टी प पिछे लगकी थी यकिनां आज मारिया की तुर्कत बनने वाली थी हमदान नहीं आया भी तक माम ड्राइनिंग हॉल में बैठे इसने समरीन बेगम से इस तफसार किया कह तो रहा था दस बचे तक आ जायका लेकिन इस लड़के की टाइमिंग हमेशा गलत होती है और बेटा आप खाना खा लो वो आज आयका दस बचे दस बच चुके है और आपको ऑफिस जाना है मौम आप जानती है मैं इसके बगर खाना नहीं कहता जब आज आयका खा लेंगे हम खाना लेट एक जानिम खिसकाईव अपनी जगे से उठा था जब पीछे से हमदान की आवास सुना कर था कर हैं कंदे पर दोनों बाजू हमायल किये वो गाजान को मस्कुराने पर मजबूर कर गया कैसी है आप माम और भाई को क्या कह रही थी कि खाना खा ले मतलब भाई को मेरे बगर खाने को कह रही थी मसनुए खंकी से कहता वो चेयर पर बैठा था दुनिया जालिम हो ग कभी मेरी बहु आई भी नहीं और तुम इसके बारे में पहले ही अपने भाई को भड़का रहे हो अब बताओ काजान कभी खुशकभी सुना रहे हो या मैं ही कोई लड़की देखो आपके लिए काजान का हाथ थमा था और हमदान के जहरे पर शैतानी मस्कुराइट है पहले हम भावी से लाड़ उठाएंगे फिर शादी करेंगे फरजी कॉलर जारता हूँ गोया हुआ माम मैं तो कहता हूँ कोई हसीना ले ही आए गर में भाई तो लगता है सारी उमर उनतजार में रखेंगे आपको भी और होने वाली भावी को भी मुझे भी यही लगता है तुम मुझे तना ही रहने देना चाते हो आप दोनों मुझे खाना खाने देंगे या नहीं बताए चमच को पिलेट में पटक कर वो अपनी जगे से उठा था बड़े भाईया आप तो गुस्सा कर गए अरे बैठ जाएं मॉम इस टॉपिक को छोड़ दे भाईया जी खा आदूरा छोड़ना भी हमदान को तकलीफ दे गया था बेतहाशा मुझे उसे काजान से और मुझे ये शिद्ध यकिनन कुछ अनुखा करने वाली थी चितलेटी वो मुपर बाजू रखे गहरी सोच में गुम थी नौकरी की कुछ समझ नहीं आ रही थी कहां से मिलेगी एक नई परेशानी सर उठाय खड़ी थी किस तरफ जाओं कुछ समझ नहीं आ रहा कोई राह नहीं नजर आ रहे कुछ तो उमीद नजर आएं और वो काड़ अगर मैं इसके पास चली जाओं तो ना जाने वो मुझे किस कमाश की लड़की समझे नहीं मैं नहीं जाओंगी पर म एकदम बाजू से पकड़ कर मायरा ने उसे हिलाया था हाँ क्या हुआ खैर तो हुए अमी ठीक है एकदम हरबढ़ा कर उठी थी जी आपी सब ठीक है बस आप मुझे ठीक नहीं लग रही सुबह जब आप आई थी तब भी काफी परिशाम थी मामो तो आगे भी आते रहते ह लेकिन आज आप कुछ ज्याता ही परिशान है क्या कुछ हुआ है नौकरी का क्या बना मिली या नहीं नौकरी का सुनते ही उसे हमदान की ओफर याद आई थी लेकिन मायरा से जिकर करके उसे परिशान नहीं कर सकती थी नहीं मिली और तुम सो जाओ तुमने भी सुबह काम पर जाना है एक कमपनी में वेकेंसी खाली है सुबा जाओंगी इन्शाल्ला मिल जाएगी उमीद तो पूरी है और मेरी कौलिफिकेशन भी इनकी रिमान की मताबिक है बस किसी तरह वो नौकरी मिल जाए अब सोचाओ परिशान मत हो सब ठीक हो जाएगा मायरा को कहती वो रु काना बैट पर नीन में गर्क था साइट टेबल पर मसलसल बचता फोन नीन में खलर पैदा कर रहा था लगता था बैट पर लेटा शक्स आज सारी जिंदगी की नीन पूरी करना चाहता था छे दिन से मसलसल आदी अधूरी नीन लेने की वज़े से हालत बहुत खराब थी आ आज तो हर हाल में हवेली पहुशना है वरना आगाजान खुद आ जाएंगे रात की आगाजान की धंकी याद आई थी अगर कल रात तक मुझे यहां ना मिले तो मैं खुद लेने आऊंगा और पूरे स्टाफ के सामने कान पकड़ कर लेकर जाऊंगा तेजी से उठकर वो पश्रूम के जानी बढ़ा था कुछ देर में नकसक सा तयार काउंट आने के लिए तयार था आ रहा हूं आगाजान शाम तक मिलते हैं और तयार रहिए का आज खाना आपके फिवरेट कुक के हातों बनेगा फोन कान से लगाए वो गारी स्टार्ट किये गेट से बाहर निक रहा था कुछ हमदान का अंदास इससे बुलाया नहीं जा रहा था आकिर इसका यकीन इतना बुखता क्यों था मैंने तो काफी तुल्ख अंदासम बात की थी और इसके भाई के आँखों में मेरे लिए नफरत क्यों थी कुछ तो वज़े हैं उफ क्या मसीबत है बरश ड्र बेगम पर नजर पड़ते ही वो इनकी तरफ बड़ी थी हमी आप परेशान नहों आज कोशिश करूंगी नौकरी मिल जाएगी बस अपना खयाल रखियेगा और अगर ना मिली तो क्या करेगी जारा बेगम के सवाल से वो एकदम तुप हुई थी मान लेगी अपनी मामों की शर्त और कर लेगी इस मानी से शादी बता मुझे करेगी शादी इतना पढ़ाने का क्या फायदा हुआ तुझे पैसा भी हराम रास्ते गया और हाथ भी कुछ ना आया यही तो अगर तू लोगों के घर काम काच करती और मेरी बात मानती तो लाखों में खेल रही होती लेक लेकिन एक तू है नाहजाज ओलाद सुनती ही नहीं आज आखरी दिन है अगर आज भी नौकरी ना मिली तो तुझे मेरी बात माननी होगी करनी होगी उसमानी से शादी समझ गई जारा बेगम की जुबान लगता था आज जवेरिया की जाद के बख्ये उधेरने वाली थी फिर आप मेरी बात भी सुन लें मैं मर जाओंगी लेकिन इसमानी से शादी नहीं करूंगी चलती हूँ और नौकरी मिल जाने की खबर के साथ ही कर आउंगी तेजी से उठकर और बैक संभा ले दर्वाज़े से निकलती चली गई गारी कहार सुनते ही किचन में खड़े परजिश कैसी है क्या सुन लिया जो हाथ कांप रहे हैं मुंतहा की शरारत से भरपूर आवास की चन गुंजी थी और मारिया को आज अपनी शामत पकी लग रही थी सेप को दांतों से कतर ती वो शेल्फ के साथ टेक लगा कर मारिया की चानी मतवज़े हुई थी सुनो पाइथ होने वाली है और भाबी नंद बनने वाली है अब आएका मज़ा अपने लाला के सामने तो बहुत तंग करती हो ना मुझे अब मेरी बारी है तंग करने की बच्चों गिन गिन के बदले लूँगी क्या कह रहे थी कि भाबी जी को लाला याद आ रहे है भाबी अभ रासा खरीड जुके गहरी सरगोशी में कहती हो मारिया का हवास बाखता कर रही थी मुझे तंग मत करो अगर शामी कबाब जल गए ना तो अमी ने मेरी जान ले लेनी है और अबी जान का तो पता है जब वो जोश में आ जाये तो फिर किसी का लिहाज नहीं करती देखो बाद में सारे हिसाब चुकता कर लेना अभी बख्ष जो मेरी प्यारी भाबी मारिया की प्यार भरी मनत देखकर मंतहा के चहरे पर बेसाखता मुस्कुराहट आई थी ओके ओके बख्ष दिया होने वाली भाबी जी को आप शामी कबाब फ्राय करो मैं भाई से मिलकर आती जाते भी वो उसको चेर गई थी हमदानी एंपायर्स हाशिश हमदानी की महनत का मु बोलता सुबूत था शीशे से बनी इस इमारत के सामने खड़ी वा आठ फिर अपनी किसमत आजमाने चली थी कल की होए वाके की वज़े से दिल अभी तक परिशान था इससे पहले वा अं जगे से खड़े हुए थे आंखों की जमबिश से वो सब को अशारा करता लिफ्ट के जानिब बढ़ा था जावेरिया को भी उपर ही जाना था तेजी सी और पी लिफ्ट के जानिब आई रिफ्ट में दाखिल होने के लिए इसने कदम आगे बाए थे जब लुफ्ट में प पिछे से ज्छांकती आंखे एक मंजर पर टिक गई। कुछ सेया गॉगॉल्स और कुछ जवेया का मतवज़ ना होना हाशिर को खुबसुरत पंजर देखने का मौका फरहम कर गया। सादगी की आला मिसाल बनी वो सीधा हाशिर के दिल पर वार कर गई। जिस सादगी और पाकिसगी की तलाश थी आज यूँ सामने आई थी कि बेसाखता दिल थम सा गया। आने दो इन्हें उंगली से इशारा दे कर इसने जवेयरिया को अंदर आने का कहा था। तेजी से अंदर दाकिल होकर इसने गहरा सांस लिया और तशकुराना अंदाज में हाशिर के जानी देखा। इसकी हुलिये से वो जान गई थी कोई अकीनन इस कमपणी का एहम रुक नहीं लेकिन अभी इसकी सही हैसियत का तायों नहीं हो पाया था। एक कोने में खड़े होकर इसने हाथ में मौझूट फाइल खोली थी और अपने डॉकूमेंट्स की तसलिक की थी। हाशिर की नजरे अब तक एक जगे ही टक्टा की बांदे हुई थी। अपनी मनकोहा पर एक नजर ना डालने वाला आज एक गैर महरम को मीठी नजरों से देख रहा था। नाग में मौझूट छोटी सी बाली हिजाब की हाले में लिप्टा सफेद चहरा हाशिर को बहका रहा था। जवेरिया को अपने उपर नजरों की तपिश का हिसास हुआ था फौरा नजरे उठा कर इसमें मुकाबल को देखा था और हिरत का शदीद जटका उसे लगा था हाशिर इसी की जानी मतवज़ था। जवेरिया की हतेलिया पसीने से भीकी थी और हाथों में लर्जिश वाज़ थी इसका मासुमाना अंदास हाशिर का दिल एक तम तेजी से धड़का गया। सज्जाद सहाब को हैरत का शदीद जटका लगा था क्योंकि लड़कियों पर एक से ज़्यादा नज़र ना डालने वाला शक्स आज एक लड़की को अपने रूम में बिला रहा था। इसके पीछे सज्जाद सहाब बाहा निकले थे और तेजी से आगे बढ़कर हाशिर के कदम से कदम मिलाए थे। जगे भुलाए इसकी पुष्ट देखती रह गई। रूम पर नौक करके इसने अंदर आने की जाज़त चाही अंदर बैठा शक्स जैसे इसी दस्तक के इंतजार में था। धीमे कदम उठाती वा अंदर दाकिल हुई थी और कुर्सी के करीब खड़ी हुई थी। विवाल्यूंग चेयर पर बैठे हाथ में पेन पकड़े इसने जवेरिय की जानिब देखा था। कैसी कशिश थी जो उसे अपनी जानिब खीच रही थी अपने दिल की हालत पर उसे हैरत हो रही थी। हाथ के इशारे से इसने उसे बैठने का इशारा किया था। जवेरिया इसका इशारा जानकर कुर्सी पर बैठी थी। हाथ ही के इशारे से इसने फाइल मांगी। कल से आप जॉइन कर ले, यह आपका जॉइनिंग डेटर है, आपकी कौलिफिकेशन और एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, सो इसलिए आपको इस जॉब के लिए फाइनल किया जाता है, इस एग्रिमेंट पर आपको साइन करना होगा, एग्रिमेंट का सुनकर इसको तश्विष हुई थी, और भारी पलके उठाकर इसने हाशिर की जानी देखा, खबराइए नहीं, यह हमारी कमपनी का उसूल है, आपको यहां कमसकम एक साल जॉब करनी होगी, और अगर आप जॉब छोड़ना चाहें, तो आपको कमसकम एक मनत पहले बताना होगा, और इसक सो, आप समझ गई होगी, जॉब की जुरत भी थी, और अगरिमेंट साइन करना भी एक तरह से वबाले जान था, आखों के सामने घर की दगर को हालत घूम गई थी, काफी कठन तरीके से आज जॉब मिल ही गई थी, और वो किसी भी तरीके से उसे गवाना नहीं चाहती थी, कुछ सोरक, इसने एगरिमेंट पर साइन किया और जॉइनिंग लेटर हाथ में बकड़े, हाशिर की जाज़त लिए वहां से निकलती चली गई, कमरे में खड़ी वो इस वक्त अपना हुसन समाने में मगण थी, मेकप से उसे हद दर्जे महबत थी, लबो पर मौजूद ला मंतहा, मेकप के अलाव भी तुम्हें कुछ आता है, जब देखो कुछ ना कुछ लगाती ही रहती हो, अरे, मेकप से बाहर भी एक दुनिया है, घने बालों की चुटिया, बांधे कानों में जुंके पहने, वो मारिया की फुजूल गोई पर, चहरे पर मुस्कुराहाट सज सुन रही थी, हाँ, होती होंगी, दुनिया पर, मेरी दुनिया तो सिर्फ दो चीजों में है, एक मेकप और दूसरे तुम्हारे लाला, धीमी मुस्कुराहट के संग इसने कहा था, मारिया इसके जवाब पर बे साखता खामुश हो गए थी, और अपने भाई की किसमत पर र सुना रहा था, क्या बना, मिल गई नौकरी, या फिर आज भी खाली हाथ प्लोट कर आई है, तख्त पर बैटका जारा बेगम की बात को नजरंदास किया, इसने मायरा का वाज दी, मैं कुछ पोच रही हूं तुछ से, जवाब तो दे, जारा बेगम को अपनी बात रत किया जाने पर शदीद तजहीक महसूस हुई थी, अमा, आपी को पानी तो पीने दो, आते ही आप शुरू हो गई है, ये लो आपी, आप पानी पी और चेंज कर लो, मैं आपके लिए खाना लाती हूं, आख से उसे शारा करती, इसने जवेरिया को पर सुकोन किया, नौकरी मिल कल से जाना है, हैंड बैक उठा कर वे तक्त से उठकर बिना जारा वेगम की जानी देखे, सपार्ट अंदाज लिए, कमरे की जानी बढ़ गई थी, आफाक मिया, फिर क्या सोचा है, अगरचान ने आफाक की जानी देखकर गहरी संजिद्गी से कहा, लेकिन आखों में महब अगरिया करिश्टा तै कर दिया है, अगले तवार पर आपकी मन्नी है, अगरचान ने अपना फैसला सुनाया था, और सबके चहरों पर खुशी के लहर दोड़ी थी, फिर दोस और सलमान बेटा, आपको तो कोई अतिराज नहीं है ना, मेरे फैसले से, और जूबिया, आप क्या कहती हो, सल्टान का तो मुझे पता है, इन से मेरी बात हो चुकी है, आपको तो कोई अतिराज नहीं है, मुझे अतिराज है अगरचान, एकदम आफाक खड़ा हुआ और संजीदकी से गोया हुआ था, जूबिया बेगम इससे पहले कुछ कहती, आफाक को संजीदकी से खड़ा होता देखकर सहमी थी, किचन के दर्वाजे के पास खड़ी मुंतहा और मारिया की सांस भी थमी थी, मारिया को दिल की धरकन डूपती हुई, महसूस हुई थी, दिलने किसी अंदेशे की जाने इशारा किया था, आगरचान, मुझे आपके फैसले पर एतिराज हैं, आँखों में कहे लियो बोला था, और मैं ये मंगनी नहीं कर सकता, अपना फैसला सुना कर वो एकदम खामोश हुआ, आगरचान इसका फैसला सुनकर गयज वो गजब का शिकार हुए थे, अपने पोते से इनको ऐसी उमीद नहीं थी, ये क्या कह रहे हैं आफाक, हमने आप आप से पूछा था, इस वक्त तो आपको कोई अतिराज नहीं था, लेकिन अप क्या वज़े हैं, वज़े कुछ नहीं आगजान, लेकिन मैं ये मंगनी नहीं कर सकता, आखिर क्यों नहीं कर सकते, मारिया बेटी में क्या कमी हैं, जो आप ऐसा कर रहे हैं, किचन में खड़ी मारिया की आँखों से आँसू बेह थे, और दिल को लाया था, इससे पहले ओ किचन से जाती, मुंतहा ने उसे बाजों से पकड़ कर रोका था, क्योंकि मैं मंगनी नहीं, निकाहा करना चाहता हूँ, गम के आँसू, खुशी के आँसू में तबदील हुए थे, और हैरत का लांड में मवजूद सब अफराग भी अगदम सोच में डूबे थे और इसके फैसले पर हैरान हुए थे, शरीर कहीं का दरा दिया अपनी अबी जान को, अबी जान ने आगे बढ़कर आफाक के कान को पकड़ कर उसे लुटारा था, सौरी अबी जान, अर दादो जी, एक आंग दबा कर इसने सौरी कहा था, अरकी नाखों से किचन के दर्वाजे के जाने देखा था, छोटी बहू, मिठाई लाओ और सबका मुझ मिठा करवाओ, मारिया ने बेसाकता मुझा का बाज़ू मिठी में जकड़ा था, आउच, मुझा की मुझ से बेसाकता करहा निकली थी, एक थपड़ इसने मारिया के हाथ पर मारा था, क्या है तुम्हें, जब देखो मुझे मारती ही रहती हो, अपने ये नाकुन काटो वरना मैंने काट देने है, खुशी में भी तुम्हें मानना ही आता है, सौरी, गलती सी हुआ, वो मुझे समझ नहीं आया, क्या करूं, पलके जुका कर इसने धीमे से कहा, उफ, मारिया, शर्मा रही हो, यकदम और चिलाई थी, मुझे चुप चुप और धीमे से चिलाई, लकिन मुझे इसको नजर अंदास किये सीधा लाउंज की जानी बड़ी थी, और बे साखता आफाक की बाजू से लगी थी, भाई, आप बस एक चोटी सी मुलाकात करवा देना, वरना नियू ब्रांड जो मेकप का आया है, वो नहीं मिलेंगा, आफाक की धंकी पर उसे घूर कर रहे गई थी, जूबिया बेगम ने बेसाफता दोनों की नजर उतारी थी, जूबिया बेगम की जैसे बरसों की खुआश पूरी हो आफिस की विंडो से वो बाहर का मनजर देखने में मगन था, शादी की बात पर इसका दिमाग पल भर में खराब हुचाता था, रात के वाकिय में भी ऐसे ही इसका गुस्सा साथवे आसमान पर पहुँचा था, रूमें अलग सी बेचैनी सरायत कर जाती थी, दिलने हमेशा खास की तमन्ना की थी, जो सिफ इसकी जात के लिए बनाई गई हो, हर चीज में उसे इन्फरादियत पसंद थी, काफी लड़कियों ने तालिम के दोरान दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, लेकिन वो हमेशा महतात रहता था, अपने केदार पर धबाओ का भी बरदाश नहीं क आपके शिकायर दूर कर दूंगा, तसवर में मा को मुखातिब किये, वो सिगरेट को लबों में दबा गया था, काट को हाथ में थामे, वो सोच में डूबी थी, नजाने इस शक्स में ऐसी क्या कशिश थी कि वो उसे बुला ही नहीं पा रही थी, काट को भी बारा फेकना लेकिन अंजानी कशिश जैसे उसे रोक रही थी, जिन्दगी में पहली मरतबा इसके दिल को कोई शक्स छूग गया था, और इस बात का इकरार करने से जैसे वो खुद से ही डर रही थी, आपी कहां गुम हो, और ये क्या है, हाथ में और आपको देर हो रही है, मारा ने आक कहना, नाश्ता करने का टाइम नहीं है, तेजी से कहती, वो कमरे से निकली थी, मायरा भी नकसक सी तयार, बैक थामे बाहर की जानी पड़ी थी, सुनो, आफिस में दाखिल होते ही, उसे अपने पीछे निस्वानी आवाद सुनाई दी थी, यगदम वो मुडी थी, मेरा ना तबियत के मालिक है, और काम के मामले में कोई रियायत नहीं देते, लेकिन तुम घबराना नहीं, बिलकुल भी, और काम के मामले में बाहस को कोई शिकायत नहीं देना, तो इन्शालला वो भी तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, साथ चलते चलते वो जवेडिया को इसके कैब कर लो मैं बहुत से मिलकर आती हूं वरना वो यहां आ धंकेंगे जवेरिया को इसके कैबिन के पास छोड़ती वो आफिस के जाने बढ़ गई वाट अम्मी ये क्या कह रही है अगर चान मेरी मर्जी के बगर इतना बढला फैसला कैसे कर सकते हैं ऐसा कैसे मुम्किन है फोन कान से लगाए वो फाइल देखने में मगन था जब फिर्दोस बिगम ने एक रूफ फरसा खबर सुनाएं दिली अगदा मुचाट हुआ था फाइल को इसने बेसाकता टेबल पर पटका था दर्वाजे पर भी दस्तक पर इसने बेसाकता नो कहा था अरीबा नो कलब सुनकर हुआ था अगजान का एक और गलत फैसला इसकी नफरत को मुंतहा के लिए बढ़ा गया जितना दूर रहना चाहता था इतना ही अगजान उसे करीब लाने के जतन कर रहे थे मारिया की निकाहा का सुनकर उसे हैरत और गुस्सा एक साथ आया था अम्मी अगजान को मना करे य तुम कह रहे हैं वो छोटी है मैं तो सोच रही थी कि इन दोनों की निकाह पर ही मुंतहा को भी अपने घर ले आओं लेकिन तुम तो मुझे मारिया की रिष्टे से रोक रहे हो आखिर क्या वज़े है हाशिर कि तुम रुकसती नहीं करवा रहे इसकी मां बेचारी दिन रा होगे मैं आगाजान से करती हूं बात तुम तो मेरी बात सुनते ही नहीं फिर्दोस बेगम ने आज सारी कसर पूरी कर दी थी मुंतहा के साथ इसका रवया वो जानती थी लेकिन कभी उसे महसूस नहीं होने दिया था लेकिन आज सबर का पैमाना लब्रेस हो चुका था अम कामिट फाइल को जोर से टेबल पर पटक कर वो ऑफिस से निकल कर लिफ्ट की जानी बढ़ा था लेकिन रास्ते में इसके कदम थमे थे जवेरिया का टमोहनास चहरा देखकर गुसा पल भर में खत्म हुआ और सुकून की ठंडी लहर जैसे पुरी वजूट को छू कई थी यक्टिक खड़ा वो जवेरिया को देखने में मगन हुआ था जब उसे पीछे से अरीबा की आवाज ने किसी गहरी सोच से जगाया सर आज बहुत इंपोर्टन मीटिंग है आपने कहा था जलाल के संस कमपनी के साथ जिस दिन भी मीटिंग फिक्स हो आपको इतला दी जाए हाँ क्या कह रही थी तुम पिछे मुड कर इसने अरीबा की जानिग देखा बेस साकता जवेरिया की नजर भी हाशिर की जानिग उठी थी लेकिन वो एक नजर देखकर अपने काम में मगन हो गई थी सर मीटिंग है और जाना भी बहुत जरूरी है क्या कहुई ने अपने सर होकर आती हूं शाम का खाना बनाने के बाद वो अपनी कमरे की जानी बढ़ी थी दोपहर आफाक और मार्या को सबने मिठाए खिलाई थी लेकिन मार्या को आफाक के सामने नहीं आने दिया था और यह मुंतहा की शरारत थी रोम के जानिग जाते हुए इसके कदम थमे थे द आपने मुझे दरा ही दिया था, मुझे लगा जैसे जान निकल गई मेरी, यगदम वो तेजी से बोली थी, पर साथ ही अपने बोलने पर उसे यगदम शर्म नगेरा था, उपस, मैं आप हटे सामने से, बोखलाहाट में उसे कुछ समझ नहीं आई थी, आप आपने बेसाकता म मारिया ने इसके सीने पर दूसरा हाथ रखकर, इसके सीने से लगने से खुद को रोका था, तीसरी उंगी में एक चला, नुमा रिंग पहना कर इसने फौरण इसका हाथ छोड़ दिया था, और अपने हाथ आगे किया था, जिसमें वैसे ही बड़े साइस की रिंग मौजू अब बताओ, कैसा लगा मेरा प्लैन? जरा सा करीब जुक कर इसने मारिया के होश उड़ाए थे, इसकी चालाकी पर मारिया दंग रह गई थी, लकिन कुछ बोली नहीं थी, निकाह की तैयारी अच्छे से कर लेना, क्या पता, मेरा प्लैन बदल जाए, लबो पर शरारती मु मेरे में सुनाई दिया था, अगाजान आप मेरी मर्जी के बगर, मेरी बहन के जिन्दगी का इतना बड़ा फैसला कैसे कर सकते हैं? फोन पर हाशिर चिलाया था, कुछ भी करके वो इस निकाह को रोकना चाहता था, अपनी और मारिया की जिन्दगी में वो मुश्कलात नही बढ़ा सकता था, ये तो तैथा क्यों कभी मुश्क को अपनी बीवी नहीं बनाएगा, हाशिर अली, मत भूलो हम आपके दादा, और इस घर के एहम सरब्रा है, मेरे लिए तुम बच्चे बराबर हैं, और मैंने अपने बच्चों की खुशी को हमेशा अहमियत दी है, हाँ तुम्हारे फैसले में हमसे नजाने क्या भूल हो गई, कि हमने मुन्तहा बेटी को तुम्हारे साथ बांद दिया, मेरे आफाग बेटे और मारिया बेटी की खुशी एक थी, तो मैं कैसे इनकी खुशी को अलग कर देता, बहरे हाल, इस मामले को छोड़ो, मुन्तहा की रु रुखसती पर ही मेरी रुखसती होगी, अभी मैं एहम प्रोजेक्ट में बिजी हूँ, इसलिए कुछ वक्त के लिए रुख जाएं, कुछ सोचकर आगजान खामुश हुए थे, ठीक है, मैं आपकी बात मान लेता हूँ, लेकिन मुझे जल जल मुन्तहा को रुखसत करना है और मेरा फैसला अटल है, और निकाह के लिए लाजमी आना, वरना हम खुद लेने आएंगे, अब की बात, आगजान ने अपना लहजा थोड़ा नर्म किया था, लेकिन हाशिर के मुझे पर मुसकान की जरा भी शबिया नहीं थी, डिवाल्विंग चेयर पर बैठा, वो कहर की हालत पुर सुकून होती महसूस हुई, दो दिन से अपने दिल की बेचान होती हालत पर हैरान था, सर आपने बुलाया था मुझे, उससे अपनी जानी मतवज़े देखकर जवेरिया को बेचानी महसूस हुई थी, हाँ, बैठे, मिस जवेरिया, अपनी हालत पर काबू पा गनी पलकों की बार सुनहरी आँखों पर एक हाला डाल गई और हाशिर के दिल और दिमाग में छोटी छोटी हरकात और सकनात भी हलचर मचा रही थी। मेकप से मुबरा चहरा लबों पर हलकी सी लिपिस्टिक हाशिर को ऐसी ही साथगी पसंद थी। मेसाफ का मेकप से भरा चहरा इसको कराहियत में बदल देता था। नजाने किया चिर थी उसे मेकप से या फिर मुन्ताह के नाम से उसे चिर थी। मिस जवेरिया अगर किसी भी किसम की परिशानी हो तो आप मिस अरीबा से कहे दीजेगा वो आपकी हर मुम्किना मदद करेगी यही हमारी कमपनी का उसूल है कि हम अपने वर्कर को हर सहूलत पराहम करते हैं हाशिर कहे कर इसकी जानीब देखने लगा जी सर मैं बोल दूँगी अब मैं जाओ हाशिर की नजरे खुद पर महसूस करके बेचैन हुई थी जी आप जा सकती है मदधम लहजे में इसने जवेरिया को जाने का कहा भाईयो यह देखो क्या लड़की है हमदान धार से दरوازा खोल कर गाजान के ओफिस में दाकिल हुआ था गाजान जो एक हैं फाइल की जानिब मतवज्ज़ था हमदान के आंधी तुफान बनकर अंदर आने पर चौंका था हमदान ये क्या बत्तमीजी है किसी के रूम में आने से पहले नौक किया जाता है और तुम क्या सारे अदब वादा भूल गए हो गाजान को इसके हरकत नाखवार गुजरे थी भाईयो भाईयो सब छोड़ो देखो क्या हसीना है मुझे लगता है ये आपके लिए परफेक्ट है हमदान ने एक सादा सी लड़की की तस्वीर गाजान के सामने की थी तुम फिल से शुरू हो गए मैंने मना भी किया था कि तुम ऐसी कोई हरकत नहीं करोगे गाजान ने सक्ती से गोया हुआ भाईयो मुझे बाबी चाहिए बस आप और कितना इंतिजार करेंगे अपनी सोल मेट का वो लगता है इस दुनिया में मौझे नहीं है आप फैसले का इख्तियार मुझे देते तेखना आपके लिए एक से एक तरहादार लड़की लाओं का जिंदगी में इने गुजारनी है या आपने अब रुच का कर इसे संजीदगी से हमदान की जानिद देखा था अफकोर्स आपने मैं तो बस ऐसे ही कह रहा था हमदान की सियाना से मुस्कुराया तो फैसला भी मेरा होगा काजान कहे कर दोबारा फाइल की जानिद मुतवज़ हुआ जी भाई आपका ही होंगा हमदान धीरे से मनमना कर तोफे पर बैड़ गया था मज़ीद कुछ कहकर वो अपनी तरह खातिरदारी नहीं करवा सकता था बस स्टॉप पर खड़ी वो बस के इंतिजार में थी जब सयास विक इसके पास से गुजरी थी जवेरिया बे साखता पीछे हटी थी गाड़ी की स्पीट कुछ ज़्यादा तेज होने की वज़े से इसके कदम पीछे हटे थे कहर भरी निगाहों से इसने गाड़ी को देखा था लेकिन वो गाड़ी आगे जाकर रुक गई थी दोबारा गाड़ी पीछे की जानी बाई जवेरिया को वो गाड़ी चानी पहचानी रगी गाड़ी बिल्कुल जवेरिया के बराबर में लुकी थी और सया शिशा नीचे होते ही जिस शक्स का चहरा सामने आया था जवेरिया इसके चेहरे को देखकर हवाज बाखता हुई हेलो जवेरिया उपस, मिस्स जवेरिया सन गिलासिस थोड़े से नीचे खिसका कर अब रूच काईस ने जवेरिया को पुकारा पहचाना नहीं मिस्स जवेरिया हमदानी सिद्धी की अभी चंद दिन पहले ही तो मुलाकात हुई थी क्या भूल गई मुझे कार्ड अभी तुम्हारे बैग में मौडूर है नहीं, यकीन तो देख लो जवेरिया को इसके पुरी यकीन नहजे पर हैरत हुई थी और हाथ बेसाखता बैग पर गया था इसे कैसे पता चला जवेरिया खुद से मुखाती हुई अरे अपने नहने दिमाग पर ज़्यादा जोर ना डालो मैंने कहा था मुकाबल को एक नजर में पहचान लेता हूँ तुम जितना भी चुपाओं मैं जान जाओंगा तमस्कराना अंदाज में कहकर इसने आंक का कोना दबाया था दूसरी मुलाकात और दूसरी मरतबा ही वो जिन्दगी में किसी से डरी थी इसकी पुरियकीन लहजा किसी अन्होनी का पता दे रही थी मुलाकात का मुंतिजर रहूंगा चलता हूं इस जवेरिया अपने मकसूस अंदाज में दो उंगलिया माथे पर टिका कर वो गाड़ी के आगे बढ़ा था जवेरिया सुन होते दिमाग के साथ गाड़ी की धूल देखती रह गई नजाने क्या बला थी जो हाथ धोक कर जवेरिया के पीछे पड़ गई थी भाबी जी सुना है भाई जान आ रहे कमरे में आते ही मारिया ने गोहर अफशानी की थी शीशे के आगे बैठी मुंताह ने एक नजर मारिया की जानिक देखा और दोबारा फेस मास्क लगाने में मगन हुई थी अरे भाबी जी क्या हुआ आज जबान बन है खेर तो है भाई के आने पर भी कोई रियक्ट नहीं इसे चुप देखकर वो हैरान हुई थी हाँ खेर है बस मैं तुम्हारी जबान के जोहर देख रही है जो मेरे भाई के आने की वज़े से कितनी तेश चल रही है मुन्तहा ने दो बदो जवाब दिया था मुन्तहा यगदम उची आवाज में चिलाई थी और बाजों पर चुटकी भरी थी अह नहीं करो वरना फेस मास्क खराब हो जाएगा सदा ह्की इसकिन के मामले में हिसास मुन्तहा को अपने फेस की पिकर हुई थी मुन्तहा मेरी इस निकमी बेटी को भी कुछ लगादो कमरे में दाखिल होते फिर्दोस बेगम ने मीड़ी नज़र मुन्तहा की जानिब डाल कर कहा था लगी नहीं रहा अगले हफते इसका निगा है बाल देखो इसके जैसे जाड़िया हो और इसकिन का तो मैं क्या कहूँ बेटा जरा उसे समझाया करो मेरी तो एक नहीं सुनती फिर दोस बेगम के मुझे अपने बारे में सिलवात सुनकर मारिया बद मज़ा हुई थी हमी पुझे रंग बिरंगे मास्क लगाने का कोई शौक नहीं ये काम आपकी बहु अच्छे से कर लेती है और इसे ही करने दे मुझे बना कर कहती है वो साइट टेबल पर पड़े मैगजिन को देखने लगी देखा तुमने ये इसको कैसे आगे से मेरी बात से इंकार करती है बिटा अब तुम ही उसे सुधार सकती हो फिर दोस बेकम ठक कर चेयर पर बैठी थी मुंतहा ने एक आँख से इने इशारा किया था और मास्क कबाउल लेकर धीरे से चलती मारिया के करीब आई थी और बिना उसे समझने का मौका दिये इसके दोनों गाल पर मास्क लगाया मारिया ने लाग हाथ पाउ चलाएं लेकिन मुंतहा अच्छी तरह इस पर काबिज हो चुकी थी एक हफ़ता हो चुका था जवेरिया को जॉप करते हुए बारह इसका हाशिर से सामना हुआ था और बारह उसे हाशिर की नजरों में कुछ अलग महसूस हुआ था हाशिर की ब बार बार उसे वो मुखातिब कर रहा था और किसी ना किसी फाईल का जिकर करता रहा और शाम किसी ना किसी फाईल के लिए उसे आफिस में बिलाता रहा अरिबा को भी यह सब बहुत अजीब लग रहा था जवेरिया इसको हाशिर की सेकरेटरी और tabs का वजूद एक आ और आप ही देर से आएंगे तो बाकी महमानों से हम क्या उमीद रखे हमने आपकी रुकसती की बात मानी है और अब आप पर फर्ज है कि आप हमारी बाते मानी और कल गाओं आ जाएं बच्चियों की बहुत सी तैयारी अब बाकी है आगाजान की बात सुनकर वो सोच में डूबा था कल जाना इसको एक कठीन में फैसला लग रहा था लेकिन लाडली बहन के लिए जाना भी ज़रूरी था कल की मिटिंग भी ज़रूरी थी और जाना भी ज़रूरी था अजीब दोराहे पर आकर रुका था कुछ सोचकर इसने अरीबा को कैबिन में बुलाया था खुछ देर बाद वो अंदर आई थी अरीबा मेरे मिटिंग कल बारा बजे की टे करवाओ इनके साथ शाम में मुझे हवेली के लिए निकलना है और हाँ मैं पांच-छे दिन में लॉट आऊंगा कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए मुझे वरना अंजाम की जिमेदार तुम खुद होगी दम की आमेज अंदाज में कहता हूँ अरीबा को हलकान कर गया जी सर मैं समझ गई अरीबा महज मनमना कर रह गई ये एक लगजरी आफिस का मनजर था डाक महरून पैंड कोट में मलबूस विंडो के करीब खड़ी वो अपनी सेक्रेटरी की आज की डिटेल सुन रही थी आफिस के हर चीज में नफासत चलक रही थी जलाल के संस के साथ मिटिंग फिक्स हो गई है मैम और इस मिटिंग में हमधानी अपनी एमपायर और सिद्धी के अपनी के ऑनर इस मिटिंग में मौजूद होंगे वेल ड़न अलीना इस गुड नियूस के लिए मैंने बहुत इंतिजार किया है कल इन दोनो कमपानी के लिए अनोखा दिन होगा एल्के कमपानी के ऑनर को उन्होंने बहुत हलका ले लिया था तंजिया मुस्करहाट के संग इसने अपनी सेकरेटरी को कहा था अलीना कल का दिन बहुत स्पेशल है मेरे लिए और मीटिंग के बाद शाम को एक पार्टी अरेंज करो और दोनों कमपनीज के ओनर्स को इस पार्टी का इंविटेशन भेजना पार्टी ऐसी होने चाहिए कि सब देखकर धंग रह जाए मुझे कोई भी कमी नहीं चाहिए समझ गई और मेरे ड्रेस का ओर्डर कर दो इस्पेशल गाउन होना चाहिए मेरा और सिफ एक ही पीस हो इसकी एक कापी भी मौजूद ना हो इस देट किलियर? जी मैम दीमे मुसकान के संग कहती वो आफिस रूम से पार्टी की अरिज्मिन के लिए निकली थी ये डील हमें हर हाल में हासिल करनी है वरना करोरों का नुकसान हो जाएगा हाशिर ने धीमे से सज्जाद साहब को कहा था मेटिंग रूम में इस वक्त मुलके के तमाम बिजनसमें अपनी पूरी तैयारी के साथ मौजूद थे यक्तम तमाम लोगों की नजर गिलास डोर की जानी बढ़ी थी हाशिर के माथे बर बल नुआया हुए थे अपने रकीब को दोबारा अपने रूबरू देखकर इसके गुस्से में इजाफा हुआ था डार्क चॉकलेटी पैंड कोर्ड में मलबूस गाज़ान सिद्धी की बिलकुल सामने टेबल की दूसरी चानी बाकर अपने खुबरू हुलिये में कुर्सी पर बैठा था गाज़ान ने एक नजर भी हाशिर की जानीब नहीं डाली थी एकदम हॉल में अंधेरा चाया और एलिडी रोशन हुई थी मिटिंग के दरमयान में ही गिलास डोर दोबारा ओपन हुआ था बलेक लासेज लगाए लेडी पैंड कोर्ट में मलबूस 26 साला एक लड़की हॉल में दाकिल हुई थी लंबे बाल पोनी टेल में कैद थे हाई हील पहने और गाज़ान सिद्धी के साथ मौजूद कुर्सी पर बैठी थी गाज़ान को इसकी जुरत हैरान कर गई थी लेकिन मुकाबल मौजूद लड़की ने बीना किसी जानी देखे लेडी पर नज़र डिकाए थी बिस लाइबा मुझे आपका ही वेड़ था सरबराही कुर्सी पर बैठे जलाल संस के आउना ने शिगफतगी से कहा कुर्सी पर बैठी इस लड़की ने महसर अजबात मी लाया था कुछ देर तक मिटिंग जारी रही और फैसले की घड़ी बस नजजीख ही थी ये प्रोजेक्ट एल के संस कमपनी को मिलता है इनके शियर्स इस परोजेक्ट में सबसे ज़्यादा है रूह फरसा खबर हाशिर और गाजान पर घहर बन का टूटी थी अलायबा ने बेसाफता कुर्सी से टेक लगा कर अपनी फतेह को महसूस किया था अपनी समाद पर हाशिर को शुबा हुआ था ये परोजेक्ट इसके हाथ से ऐसे कैसे निकल गया इतने सोचा भी नहीं था हैरान तो गाजान भी था ये जंग तो हाशिर और गाजान के बीश थी लेकिन फिर ये तीसरा कौन आया था जिसको वो दोनों जानते भी नहीं थे हाशिर तेजी से उठकर मिटिंग रूम से निकलता चला गया गाजान के लिए परोजेक्ट कुछ खास एहमियत का हामिल नहीं था लेकिन महस हाशिर की वज़े से वो इस जंग में शरीक हुआ था और परोजेक्ट दोनों के हाथ से जा चुका था कॉंगरेट्स मिस एलके चेहरे पर मध्धा मुस्कान सजाय लाइबा खान को विश किये ओहां से निकलता चला गया अपनी जीद की मुबारक इसने खुशी से ली थी लाइबा खान इसकी पुछत देखकर वो लड़की कौन थी पहले कभी उसे देखा नहीं और एलके संस कमपनी तो पिछले दिनों बन होने वाली थी पिर ये कैसे उपर आ गई मिटिंग का गुस्सा और कुछ हवेली जाने की फिकर हाशिर के दिमाग में सवार हो चुकी थी सर इस बात का तो मुझे भी नहीं पता कि इस कमपनी ने कैसे प्रोजेक्ट हासिल कर लिया सज्जाज साह भी इस प्रोजेक्ट के हवाले से बहुत फिकरमन थे शाम तक उसे हवेली के लिए निकलना था लेकिन वो हर प्रोजेक्ट हासिल करके ही जाना चाता था लेकिन एन मौके पर वो प्रोजेक्ट इसके हाथ से निकलन चुका था फोन पर होती मसलसल बेल को नजर अंदास किये वो अपनी हार का गम मना रहा था एल के कमपनी की वो नियू ओनर कौन थी आफिस में सिग्रेट पर सिग्रेट फूंकता फुलाइबा खान के वारे में सोच रहा था पहली मरतबा किसी लड़की से इसका मकाबला था और पहली मरतबा ही वो हाथ चुका था एल के एंड संस कमपनी से इसके माजी में बहुत अच्छे तालुकात रहे थी लेकिन फिर अर्बास खान की मौत के बाद इस कमपनी के हलाद खराब होते चले गए अर्बास खान की पुरसरार मौत का किसी को पता नहीं चल सका दर्वाजे पर होती दस्तक ने उसे सोचों से बाहर निकाला था सर ये आपको इंविटेशन कार्ड आया है रूम में दाखिल होते गाजान के सेकरेटरी ने कार्ड इसकी जानिब बढ़ाया किसका कार्ड है गाजान ने इससे पुछा सर एलके संस कमपनी की जानिब से कार्ड है कार्ड देखकर वो हैरान हुआ था दस घंटे के अंदर-अंदर पार्टी का अरेंज करना ताजान को हैरान कर गया था शाम तक वहुली में मौझूद था सबसे मिलने के बाद वो अपने कमरे में लिटा जवेरिया के बारे में सोच रहा था जवेरिया को सोचते हुआ आज की हुई हार भी भूल गया नजाने कैसा खुमार था इसकी जलक का कि उसे सब कुछ हवा में मौलिक होता महसूस हो रहा था याद थी तो बस जवेरिया दिल एक ही नाम की माला जब रहा था मुन्ताह से इसका सामना नहीं हो पाया था और ये एक तरह से इसके लिए सुकून का बास बन गया चन्द दिनों में ही जवेरिया इसके हवासों पर बुरी तरह सवार हो चुकी थी कमरे पर दस्तक होती इसने येस कहा अपने सामने जवेरिया को देखकर वो हिरान हो गया एक खौप किसी कैफियत में उसके जानी बढ़ा था आँखों में इस वक्त वाज़े चमक थी मकाबल मौजूद मुन्तहा हाथ में काफी कमग लिए लरस्ती सी कमरे के बीचो बीच खड़ी हाशिर को अपनी जानी बढ़ता देख रही थी फिर दोस बेगम ने आज़ जबरदसी उसे हाशिर के कमरे के चानी बेचा था कमरे का मलगचा अंधेरा मुन्तहा को हवाज बाखता कर गया तुम यहां कैसे करीब खड़े होकर इसन धीमे लहजे में इस तफसार किया था वो मैं कॉफी देने आई थी काफी को साइट टेबल पर रखकर वो कमरे से बाहर जाने के लिए मुड़ी थी जब मुकाबल शक्स ने इसका हाथ पकड़ कर उसे अपनी जाने खीचा था इस हमले के लिए वो तयार नहीं थी और सीधा इसके सीने से टकराई थी मुन्ता की जान हलक में अटकी थी जब बाजो से पकड़ कर उसे अपने रूबरू किया और चहरे पर अपने गर्म हातों का हाला बनाया और मुझे महबत भरे फूल बरसाए थी कहां डा रही हूं मुझे चोड़कर मुझे महसूस तो कर लेने दो कि तुम मेरे गरीब हो भारी लहजे में कहता हूं मुन्ता की चान लेने के दर पर था तुम्हारी खुबसूरती और पाकिसगी ने मुझे अपनी जानिब खीच लिया है मेरे पत्थर दिल में तुम्हारी एक जलक में दराड डाल दी है मैं एक सक्त पत्थर दिल था लेकिन तुम्हारी एक जलक ने मेरे पत्थर दिल को धरकने पर मजबूर कर दिया है क्या जादू किया है तुमने दोनों हातों से इसका चहरा थामे ना जाने वो कौन सी दुनिया में गुम था चाहरे पर पढ़ती गरम सांसे मुंतहा की जान हलकान कर रही थे ऐसा तो कभी सोचा भी नहीं था कि हाशिर यूँ अचानक इसके करीब आएगा हाशिर छोड़े हाशिर मुंतहा धीमा समन मनाई लेकिन मकाबल का दिल औ दिमाग एक कैफियत में जगड़ा हुआ था जिस गोहर नायाब की तलाश में ये दिल था जिस सादगी को मैंने पसंद किया था वो मुझे मिल गई मेरी हो जाओ दो लबजी लटजा ने गोया मुंतहा को सांस रोकने पर मजबूर कर दिया दिल खुशी के मारे सीने में तेज़ी से धरकने पर मजबूर हो गया था आँखों की जोत रोशन हुई थी गाल तबकर लाल हुए थे कुछ हाशिर के गरम हातों की हिद्दत ने गालों की गर्माहट में इजाफा किया था तेज़ी से गाल की जानी जुक कर इसने इनके नरमाहट को महसूस किया था मुंताह को आज अपनी जान निकलती ही महसूस हुई इसके कमजोर सी गिरफ्त में महजो फर्फरा कर रह गई हाशिर छोड़े हाशिर के हाथों का अपने चहरे से हटाने के लिए इसने अपने याख होते हाथ इन हाथों पर रखे थे लेकिन मुकाबल लगता था कि आज मुंताह की जान लेने के दर पर था मुंताह के हाथ के लंस ने हाशिर को होश की दुनिया में पटका था अपने करीब मुंतहा को देखकर आँखों में शदीद हिकारत चमकी थी और अपनी बेख्तियारी पर शद्दत की शर्मिंदगी महसूस हुई थी पल भर में उसे खुद से दूर धकेला और बेसाखता आँखें मीर्च कर रुक मोड़ा इतनी बेख्तियारी वो भी मुझ से नहीं ये नहीं होना चाहिए था मुँ में बड़वडाते वे इसने कुद को जुझोड़ा था इतनी हरकत पर उसे पश्टावा हो रहा था मुंतहा एक सेकंड से पहले मेरे कमरे से बहां निकल जाओ वरना मुझ से बुरा कोई नहीं होगा बिना मोड़े इसने कहा और तुम्हारी हिम्मत कैसी मेरे कमरे में आने की हाशिर की धार नुमा आवाज से मुंतहा एकदम सैमी थी कुछ देर पहले फूल पर साता लहचा बाग गुगल रहा था मुंतहा यक टक इसकी पुछ देख रही थी लेकिन समझ बूच कुछ नहीं आ रही थी जाओ मुंतहा यहां से यक दमो उची आवाज में चिलाया मुंतहा की चान हलक में अठकी थी और काजल वरी आँखों में नमी चमकी थी तेजी से उटकर वो कमरे से निकलती चली गई थी रात के वक्त बिस्तर पर लेटी वो हमदान को सोच रही थी जिसने दूसरी मुलाकात में ही उसे परेशान कर दिया था एक पलाग की तरह इसके पीछे पड़ गया था दिल था कि इसकी जानी खिषता चला जा रहा था काड का इतना यकीनी से कहना उसे मजीद परेशानी में डाल गया था आपी आज मामू दोबारा आय थे और इनका एक ही मतालबा है मैंने काम शूरू तो किया है लेकिन अभी कुछ फायदा नहीं हुआ मैरा की आवास सुनकर और चौंकी थी हाँ क्या कह रही हूँ आपी मामू की बात कर रही हूँ आपका क्या हुआ है नजाने कौन से दुनिया में गुम रहने लगी है आजकर खैर तो है आफिस के मामलात तो ठीक है मैरा ने आगे हुकर टवेरिया के बाजू पर हाथ रखकर इससे इस्तिफसार किया हाँ सब ठीक है बस पिक एंड डॉप का मसला है वो हल हो जाए तो सब ठीक है कल सर से बात करूँगी और लोन का भी पुछूँगी अगर मिला तो ठीक है वरना कुछ सोचती हूँ तुम अमी का ख्याल रखा करो मुझसे तो वो अच्छे से बात नहीं करती तुम ही इनके करीब हो तो ख्याल किया करो अब सो जाओ सुबह मुझे चल्दी जाना है वरना इस रूट की बस चली जाती है जरा सा मुस्करा कर कहती हो करोड बदल गई और मायरा भी चिट लेती कर के बारे में सोचने लगी थी हाशिर के कमरे से निकल कर वो भागती हुई सीधा अपने कमरे की जानी पाई थी धार से दर्वाजा खोल कर वो अंदर आई थी और धोकनी की मानी चलती सांस के साथ वो बैट पर गिरी थी खुशी और गम की कैफियत इकटी हावी हुई थी हाशिर का नरम गरम रवया मुंता की समझ से बाहर था ना कभी पहले वो इसके करीब आया था और ना ही कभी ऐसे धुतकारा था मुखाती भी बहुत ही कम करता था हाशिर क्या हो आप मेरे लिए अबरे रहमत है या वबाले जान आपके ये उल्जा रवया किसी दिन मुझे पागल कर देगा आशो लड़ी की मानी ना आँखों से बह रहे थे गाल पर अभी वो दहकता लंस महसूस हो रहा था अलफाज अभी कानों में गुंच रहे थे किस पर यकिन करती इन महबत भरे अलफाजों पर या आखिर में हुई धुतकार पर नहीं हाशिर मुझे आप से जवाब चाहिए और आप मुझे जवाब देंगे इसने सोच लिया था कि वहाशिर से हिम्मत करके बात करेगी फिर बेशक जो भी ततीजा निकलता लेकिन एक मरतबह वहाशिर से बात करना चाहती थी इंपोर्टेट सूट पहने घने बाल सेट किये हलकी बड़ी दाड़ी में वो आज की पार्टी में मौझे तमाम लोगों में नुमाया लग रहा था दोनों भाई एकटे फॉर्म हाउस में दाखिल हुए अपने भाई की प्रस्नलिटी से वो हमेशा मरूब रहा था इनकी लुक इनकी ड्रेसिंग सबसे अलग थरलब और इंफरादी होती थी भाई आज की पार्टी में तो ओके भाई समझ गया लड़की के पास नहीं लेकिन हनी हसीना के पास खड़ा हो जाऊंगा आप मेरे बड़े भाई हैं आपकी बात कैसे टाल सकता हूँ एक आख दबा कर कहता हूग गाजान को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया लबो को दोनों जानिब से फैला कर इसने मख्सूस मुस्कुराट दी थी भाई कभी खुल कर मुस्कुराब भी लिया करें मैं तो आपके कह कह सुनने के लिए भी तरस गया हूँ कमसकब हस लिया करें मू बना कर कहता वो सामने देखने लगा तुम्हारी बड़बर कम नहीं हो रही मैंने यही से वापस चला जाओंगा ओके भाई मैं शेट अप हो गया चले आगे बड़े मिस एल की हमारी जानी भी आ रही है हमदान ने बहुत मुश्किल से उसे पार्टी के लिए मनाया था और मज़ीद कोई उल्टी बात करके वो से वहां से जाने पर मजबूर नहीं कर सकता था हेलो मिस एल के लाइबा के करीब आती हमदान ने अपना हाथ आगे किया था हेलो मिस्टर हमदान लाइबा ने भी अपना नर्म हाथ हिला कर हमदान को जवाब दिया था हेलो मिस एल के गाजान ने महस मूँ से हेलो कहा था हाथ बढ़ाने की इसने जहमत नहीं की थी लाइबा खान इसका एटिट्यूट देखकर महस तंजिया मुस्कुराई ये आपके डियमिस एल के फूलो कब उके हमदान ने लाइबा के जानी बढ़ाया एंड कॉंगरेचलेशन मिस एल के गाजान ने भी उसे मुबारक बात दी थी ठैंक्स मिस्टर गाजान एंड हमदान मुझे अफसोस हुआ कि आप ये प्रोजेक्ट हार गए लाइबा ने तंज के तीड चलाए अफसोस मत कीजिये मिस आप अपनी जीत नजाए करें बिजनस की दुनिया में हार जीतो लगी ही रहती है अगर हम इन छोटी मोटी हार पर पर परेशान होने लगे तो फिर हम से बड़ा बेवकुफ कोई नहीं हमदान को इसका लहजा अजीब लगा था इससे पहले गाजान कुछ बोलता हमदान ने फॉरन लाइबा को जवाब दिया था ड़्ट्स गरेट मिस्टर हमदान एनिवे एक तीखी नजर गाजान के जानिब डाल कर वो आके बढ़ गई थी हमदान को इसकी नजर ने चौका दिया था अपने भाई पर किसी की तीखी नजर बरदाश्ट करना हमदान के लिए मुश्किल हो गया था डानिंग टेबल पर बैठा वागजान से बातों में मसरूफ था जब मुकमल सया में लिप्टी मुन्तहा डानिंग हॉल में दाखिल हुई थी लबो पर मकसूस गुलाबी लिपिस्टिक लहातों में पहनी चुडियां अनमसकारा और लाइनर से मुजयन आँखे देखकर हाश्र की माथे की रगे तनी थी एक नज़र डालकर वो दोबार आगाचान की जानिक मतवज़ हुआ था कुछ देर में आफाग भी नकसक सा तैयार डाइनिंग हॉल में दाखिल हुआ आगे बढ़कर इसने हाश्र के सामने हाथ बढ़ाया था दोनों बहन भाईयों को देखकर हाश्र का तनफूर सवा नैज़े पर पहुँचा था एक नज़र इसने आगाचान पर डाली और हाथ मिला कर फौरण पीछे किया आगाचान की वज़े से हाश्र कुछ कह नहीं पाया था अपनी बहन के लिए उसे कभी भी आफाक पसंद नहीं था दस साल पहले ना जाने कौन सी सचाई थी जो हाश्र दिल में दबा कर बैठा था और इसी सचाई की बदूलत वजूबिया बेगम की पूरी फैमिली से नफरत करता आ रहा था बच्चियों को दो पहर तक आपने शॉपिंग पर ले जाना है हाश्र बटा और ख्यार रहे मुझे कोई शिकायत ना मिले और गजान की बात पर महस सर असपात में हिला कर रह गया आज सर नहीं आए हाश्र को आफिस में ना पाकर इसने अरीबा से पूछा था जी वो आज नहीं आएं और पूरे वीक वो नहीं आएंगे इनकी बेहन का निकाह है अरीबा ने मताना से जवाब दिया था ओके वो धीमा सा मुझकरा कर अपने कैबिन के जाने बढ़ गई रुको तुम क्यों पूछ रही थी कोई काम है क्या इनसे अगर है तो मुझे बता सकती हो अरीबा इसके पीछे आई थी मैं बस ऐसे ही पूछ रही थी कोई काम नहीं था बस ऐसे ही अरीबा को कुछ अंदाज़ा हो गया था कि उसे किसी मदद की जरुरत है जावेरिया में तुम्हारी बहनों जैसी हूँ अगर तुम्हे कोई काम है तो मुझे बता दो शायद मैं तुम्हारी हेल्प कर दू देखो सर बहुत सकत तबियत के है लेकिन अगर किसी को मदद की जरुरत हो तो वो फौरन मदद भी करते है जावेरिया को अरीबा के बातों से कुछ होसला मिला था वो मुझे लौन चाहिए था घर के हालाद बहुत खराब है लेंडलाड ने एक हफ़ते का वक दिया था और हफ़ता पूरा हो चुका है कल वो मुझे फिर आप धंकेगा बस इसी स्लसले में मुझे बात करनी थी जावेरिया ने अपना मसला बताया तुम परेशान मत हो मैं ससे बात करती हूँ वो तुम्हारी मदद जरूर करेंगे अरीबा इसकी हिम्मत बंधाती रूम के चानी बड़ी थी हाशिर से बात करने का इसने फैसला किया था की चैन पकड़े और अपना वायलेट चेक करता वो सीडिये से उतर रहा था जब सामने से आती मुंतहा से अचानक टकराया मुंतहा इस अफ्ताद के लिए तैयार नहीं थी बेसाफता हाथ पकड़ कर उसने मुंतहा को किरने से बचाया इसके हाथ के सहारे से वो गिरती गिरते बची थी दिल एकदम सहम गया था सामने मुंतहा को देखकर गुस्ता साथ में आसमान पर पहुचा था नजर नहीं आता तुम्हे या देखना नहीं चाहती मुकाबल ने हमेशा की तरह तंज के दीर बरसाए थे और ये तुम इतना सच सवर कर कहा जा रही हो हम मार्कीर जा रहे ही मुझा सुल्तान ना कि किसी डान्स प्लब में जहां आपको बुलाया गया है जाओ यहां से और साधा लेबास पहन कराओ इससे पहले कुछ बोलती हाशर ने इसकी बात काटी थी मुंताह सुल्टान कभी तो अपने इस पेंट शुदा चहरे को सादगी का मान बख्षो हुसन सादगी में अच्छा लगता है लेकिन तुम ये बात नहीं समझोगी क्योंकि तुमने तो हमेशा मेरी मर्जी के खिलाफ काम करना है तुम्मे और बाजारी औरतों के चहरे में मुझे कोई फैक नहीं नजर आता एक मिनिट में इस पत्थर दिल शक्स ने मुंताह का दिल कर्ची कर्ची किया था लबजों का जहर क्या होता है मुंताह ने आज चाना था आंसु भरी आंखों से एक नजर इस पर डाले वो एक तरफ से गुजरती सीडियों के जाने बढ़ गई और हाशिर सर जटकता गाड़ी में जाकर बैठा था कमरे में दाकिल होते ही बन बांदे आंसों को इसने आजाद छोड़ा था मुपर हाथ रखकर इसने अपनी सिस्कियों का गला घुटना खुशी के मौके पर वो कोई बदमजगी नहीं चाहती थी लेकिन हाशिर निकाव से बाजारी औरत से मिलाना दिल की हालत बरबाद कर गया हाशिर इतना घटिया लपस आपने मेरे लिए इस्तिमाल किया क्या इतनी अर्जा हूँ मैं इतनी नफरत के काबिल हूँ क्या जरा भी रहम नहीं आया आपको ये नापाक लपस कहते हुए मेरी बात तो सुन लेते मैं चेंज करने ही उपर जा रही थी लेकिन मजीद बोलने की इसमें हिमत नहीं थी अपने आप से सवाल करती वो गुटनों को जमीन पर टिका गई आँसू लड़ी की सुरत आँखों से बह रहे थे होटो पर लगी सुरकी को इसने हाथ से मसला था काजल की धार आँसूं की वज़े से चहरे को सया कर गई थी नहीं नहीं मुझे रोना नहीं है मेरे भाई का निकाह है मुझे नहीं रोना दोनों हातों से अपने गाल सक्ती से रगड़ कर उठी थी आईने में अपना रक्स देखकर आँके फिर नमी से भर गई थी मेक अप वाइब से मेक अप रिमू करवा करके वो आश्रूम की जानी बढ़ी थी कुछ देर बाद साधा सा सुर्ख शॉर्ट फ्रॉक और घेरदार शलवार पहने लबों पर मधधम लिपिस्टिक लगाए और दिगर लाजमात को हलका सा चहरे पर लगा कर इसने सुर्ख ही हिजाब अपनी गिर्ट बांधा था पाउ में नाजुक खुसा पहन कर वो लबों पर अपनी मकसूस मुस्कान सजाए कमरे से निकली थी और सीडियों की जानिब बढ़ गई दिल का दर्द दिल में दबाए वो अपने भाई की शादी की तग्यारी के लिए अपने दुश्मने जांग के साथ जा रही थी जा रही हो मुंतहा सीडियों सो उतरते ही फिर्दोस बेगम इसके करीब आई थी जीत आई अमी जा रही हो अपनी मीठी मुसकान के संग इसने जवाब दिया माशाला बहुत प्यारी लग रही हो और आज ये इतनी हलकी लिपिस्टिक क्यों लगाई है आज तो तुम हाशर के साथ जा रही थी फिर इतना साधा पन क्यों फिर्दोस बेगम को इसका सजना सवरना शुरू से ही पसंद था अक्सरों बेश्टर मेकप की चीज़े भी फिर्दोस बेगम देती थी दोनों सांस बहुं की एक ही पसंद थी लेकिन नजाने बेटा किस पर चला गया था नियू कलर नहीं ट्राइ किया लिपिस्टिक का मुंतहा का रंग इनके सवाल पर फीका पड़ा था क्या बताती के इनके बेटे ने उसे एक बाजारी औरत से मिलाया है नहीं तायमी बाहर ही जा रही हूं तो अच्छा नहीं लगता हजार मर्दों की नजर पड़ती है और हा कर उने बेसाक्ता मुंतहा के माथे पर महर सबत की थी सदा सुहागन रहो और मेरे बेटे की किसमत का रोशन सितारा बन कर चमगो जाओ जल्दी से वो इंतिजार कर रहा होगा ये नहों अंदर ही आ जाए पर दोस्त बेगम ने उसे शरारत आमेज लहजे में कहे कर बाहर के जाने धकेला था इनकी दुआ पर आँख में नमी चमकी थी लेकिन वो मुस्कुराते हुए नमी आँखों से पीछे धकेल गई और सर अजबात महिलाती बाहर गिराज के जानी बड़ी थी जहां वो सितमगर इसका इंतिजा नहायत कोफत से कर रहा था गारी में मारिया को फ लेकर नहीं जाना था मुन्तहा के बैठते ही वो सपार चहरा लिये गारी को आगे बढ़ा गया मारिया ने बारहा मुन्तहा की जानी देखकर इससे आँखों या आँखों में सौरी किया था मुन्तहा महिस उसे घूर कर रह गई थी मारिया जो लेना है आज ही ले लेना मैं रोज रोज मार्किट नहीं लेके जा सकता और जानती भी हो कि हवेली से मॉल वगएरा कितनी दूर है एक तीखी नजर इसने शिशे में मुंतहा की जानिब डाली थी जी जी भाई मारिया महस मनमना कर रह गए थी मुंतहा इसका इशारा समझ गई थी आज ही सारी कसर पूरी ना की तक मेरा नाम भी मुंतहा सुल्तान नहीं हाशिर को देखती इसने दिली दिल में खुद से एहद किया था एक और एहद वो इस रात कर चुकी थी हाशिर से जवाब इसने लेना ही था अगली जिन्दगी मुंतहा की इसी जवाब पर आकर ठहरी थी रात लेट नाइट पार्टी के वज़े से इसकी आँख भी आज लेट खुली थी मुबाइल की वेल की वज़े से इसकी आँख खुली हाँ शानी बोल क्या मसला है क्यों सुबह सुबह परिशान कर रहा है क्या सुकूर नहीं है जो बार बार कॉल कर रहा है बारी आवाज में से मुकाबिल को सफ़ती से कहा अबे आज मूवी दे है सुबा नहीं दिन के दो बज रहे हैं तीन टिकेस भी इस वक्त मेरी पॉकिट में है और जानता है लड़कियों की लाइन लगी है आज एक से एक परी है यहां मूवी का एक्स्ट्रा मज़ा आएगा शानी ने उसे सारी तफसील बताई अबे साली पहले क्यों नहीं बताया आ रहा हूं आदे घंटे में तो बस पार्टी का इंतिजाम रख लड़कियों को तंग करना हमदान का मन पसंद काम था शानी की खबर ने इसका इश्तियाग बढ़ा दिया था जल्दी से फिरेश होकर घंटे बालो को पोनी में कैद किये मूच्छों को थोड़ा सा ताओ दे कर चहरे की खुखसूरती में मज़ीद इजाफा किया बालो की पोनी करते उसे गाजान याद आया और चहरे पर बेसाखता मस्कुराहत नमुदार हुई थी गाजान को इसके घंए बालो से शदीद चुड़ थी और गाजान के सामने उपोनी करने की जुरत भी नहीं करता था लेकिन बाल कटवा कर वो अपने फेस की लुग खराब भी नहीं कर सकता था आ रहा हो हसीना हो तुम लोगों को तंग करने के लिए शीशे में खुद को देख कर कहता वो कीचैन पकड़े कमरे से निकल कर अपनी स्वीक की जानिब बढ़ गया सर आपकी मीटिंग जलार के संस के साथ PDL मॉल के सामने मौजूद रिस्टोरंट में फिक्स करवाई है मैंने इस्पेशल वहां टेबल बुक करवा दिया है जाहिद ने गाज़ान को आज की सारी मीटिंग के तफचिर बताई थी कितने बज़े मीटिंग है और हमदान आफिस आया है या नहीं कल की पार्टी में उसे लाइबा खान का अपनी जानिग देखना नागवार गुजरा था लेकिन इसकी आँखों में इसने सताईश के बज़ए एक अजीब सी नफरत देखी थी इसके नाज वो अंदास गाजान को चौकने पर मजबूर कर रहे थे जलाड के संस के साथ मिलने का फैसला इसने राथ ही कर लिया था इसलिए सुबह इसने जाहिद के जरिये मिटिंग फिक्स करवाई थी नहीं सर पार्ट नहीं आए और आज इनका दोस्तों के साथ प्लान था उन्होंने आपको बताने का कहा है और मिटिंग चार बज़े की फिक्स की है जाहिद ने मजीद तफसिल से गाजान को मुद्ला किया ओके मैं निकलता हूँ फिर खयाल डखना कोई भी इंपोर्टन कॉल हो तो मुझे बताना और हमदान को दो दिन की ल्यू दे दो अगर पूछे तो कहना मैंने कहा है जाहिद को इदायत देता वो आफिस निकला था मॉल में दाखिल होते ही उसे शानी और अली दूर से ही नज़र आए हाथ हिलाता वन की जानिब बढ़ा था यार मुवी स्टार्ट होने में अभी तो पटाईम है तो क्यों न थोड़ी देर गुमा फिरा जाए जरा इन हसीनाओं से अच्छी जान पैठान हो जाएगी एक आंग तबा कर इसने शानी को कंधे पर थपकी दी थी बहुत कमीना है तू तेरी हरकते तेरे भाई को पता चल गई तो बस फिर तो गया तू आहां दुरुस्तगी कर शानी बहुत नहीं बहुत बड़ा कमीना हूँ वो क्या है ना कमीनगी मेरी रग रग में है और कमीना पन दिखाना मेरा पसंदीदा काम है और भाई मेरी मासुमियत को अच्छे से जानते है गलत काम तो मैं मर कर भी नहीं करूँगा दोनों हातों को रगड़ता वो सामने खड़ी लड़की को घूर रहा था कोई हाल नहीं तेरा सच में तो बहुत बड़ा वाला कमीना है शानी ने एक पंच हमदान के गंदे पर मारा था गारी मॉल के करीब रुकी थी मैं तुम दोनों के साथ नहीं जा रहा जब फिरी हो जा मुझे कॉल कर देना मैं लेने पहुँच जाओंगा मारिया को कहकर वो गारी आगे बढ़ा ले गया मुंतहा इसकी हरकत को सुलक कर रह गई लेकिन वो नजर अंदास की अंदर के जाने बढ़ गई मौल में दाकिन होते ही मुंतहा की नजर साथ रंग में मौझूद लहंगे के जाने गई आँखों में बेसाफता सताईश आई थी और ख्यालों की दुनिया में ही इसने पुद को हाशिर के साथ खड़े सोच लिया था क्योंके हकीकत में ऐसा होना नामुम्किन था मारिया वो देखो कितना प्यारा है मुझे वही लेना है मारिया की नजर भी इस लहंगे के जाने गई थी इस पर हुआ फुल गोल्ड कलर वर्क इसकी खुबसूरती में इजाफा कर रहा था देखने में ही वो ब्राइडल लहंगा लग रहा था लेकिन मुझे की नजर इस लहंगे पर अटक चुकी थी शादी मेरी है या तुम्हारी बताओ जरा मारिया ने मस्में खवगी से कहा मेरे भाई की शादी है दात नुमाया करके इसने मारिया को लाजवाब किया मुझे तूम बहुत चालाग हो लाजवाब करना तो कुई तुछ से सीखे अब मेडम ये लहंगा लेना है तो चलो शॉप के अंदर चलते हैं मारिया कहे कर आगे बढ़ गई मारिया के लिए इसने वेलवर्टी रेट लहंगा पसंद किया था जिस पर गोल्डन वर्क इस लहंगे की खुबसूरती में अदाफ़ा कर रहा था मुंतहा की 24 को हमेशा मारिया ने सराहा था इसने वे इसकी पसंद की हुई चीज़ पर आंग बन करके भी यकीन कर सकती थी दो गहंटे से मुसरसल मौल में घुमने की वज़े से मारिया की हिमत जवाब दे गई थी लेकिन मुंतहा के चहरे पर थकन का शायबा भी ना था रेस्टरंट में दाकिल होते ही उसे जलाल सहाब एक टेबल के गिरपेटी नज़र आए भारी कदम उठाता उनके जानी बढ़ा अस्सलाम और लेकुम कैसे हैं आप अब्तिदाए करमात अदा किये वो मुद्दे की बात पर आया था जलाल सहाब आप मेरे सीनियर है और मैं आपकी बहुत इज़त करता हूँ लेकिन करकी मिटिंग में मुझे आपका रवया कुछ समझ में नहीं आया आप ये मत समझेगा कि मुझे इस प्रोजेक्ट के हाथ से निकल जाने का अफसोस है बिजनेस की दुनिया में हाथ जी चलती रहती है लेकिन आपके मताबिक इस प्रोजेक्ट में में पार्ट में मैं और हमदानी इंपायर शामिल था तुम इस L.K. कौन है और L.K. कमपनी के ओनर की तो डेथ हो चुकी थी फिर वो कमपनी अचानक इतना बड़ा प्रोजेक्ट कैसे हासिल कर गई मुझे सच चानना है और मैं उमीद करता हूँ आप सच ही बोलेंगे सारी तफसिर जलाल साहब के कोश गजार करके मकाबल मौजूद शक्स जवाब जाना चाहा देखो काजान मुझे इस बारे में जादा तो नहीं पता लेकिन वो इस प्रोजेक्ट में अचानक शामिल हुई थी और इनके शेयर्स भी जादा थे तो प्रोजेक्ट इन्हें को मिला जमाल खान की मौत के बाद इस कमपनी को मिस लाइबा नहीं संभाला है मैं तो इतना तो नहीं जानता एज से वो 24-25 साल की लग रही है लेकिन वो अपनी एज से बड़े काम कर रही है तो जाहर है अपने बाप की कमपनी को दोबारा उपर लाना चाहती है जलाल साहब ने मताना से जवाब दिया बहरेहाल जलाल साहब मुझे मिस लाइबा के बारे में डिटेल चाहीए और मुझे उमीद है कि आप मेरी हिल्प जरूर करेंगे या शौर मैं आपकी हिल्प करूंगा काजान ने महसर हिलाया था वेटर को खाने का ओडर करके वो दो बारा बातों में मश्गूल हुआ मारी एक चीक के साथ इसने मारी को अपनी जाने मुझे किया था आओ इधर दे चलते हैं वो देखो मेकप का कितने स्टॉक है मुंताह की तवज्जे हमेशा एक चीज नहीं खीचनी थी और आज भी वही हुआ था मारी का सांस अटका अह गई भैस पानी में जिसका डर था वही हुआ अब एक घंटा फुजूल मुंताह ने जाय करना था और इसको रोकना भी एक किसम का बेकार ही था लेकिन वहां से भागना भी मुम्किन नहीं था वरना इसकी शामत हाशिर के हाथ तो पक्की थी मुंताह वो देखो चाट गोल गपे आओ पहले वो खाते हैं फिर आराम से लेना जो लेना होगा मारी मुझे पता था तुमने ऐसे ही कहना है जानती हूँ मैं तुम्हें अच्छे से मेरा मेक अप तो तुम्हें अपना दुश्मन लगता है चलो जल्दी आओ मेरे साथ घूरती नजों से देखती बाजू पकड़े वोसे ने शौप के जानिब बढ़ी थी मारिया ने बेसाकता आस्मान की जानिब देखा था और खुद के लिए सबर मांगा था और इसके साथ आगे बढ़ी थी वो शौप फलोर पर दूसरी साइट पर थी और दोनों को भून कर इस तरफ जाना था दूसरे जानिब आकर वो अभी शौप में बढ़ने वाली थी जब वहां खड़े एक खुबरो लड़के की नजर मुन्तहा पर गई और मुन्तहा की नजर भी बेसाकता इससे टकराई नजर मिलते ही इसने आँख का कोना दबाया मुन्तहा की आँखों में एकदम नागावारी आई लेकिन वो नजर अंदास की आगे बढ़ी थी किसी शक्स की आवास पर इसके कदम थमे शानी या लाल रंग की खासित जानता है ये रंग अच्छे अच्छों के होश उड़ा देता है और देख एक लाल परी मुझे अपनी जानी बुला रही उफ ये मेरा कमीना दिल कभी कभी गलत दिमान कर देता है वही शक्स अपने साथी दोस्त के कंदे पर हाथ रखकर बेहुद्गी से गोय हुआ इसकी बकवास पर मुन्ता का खून खुला था लेकिन वो नजल अंदास की आगे बड़ी मारिया बेसाफता नजल जुका कर मुन्ताह की बाजू के साथ सिपकी थी दर्वाजे के हंडल पर हाथ रखकर इसने अंदर जाना चाहा जब उसे अपना डुपट्टा यगदम हलका सा खिशता हुआ महसूस हुआ चहरा जबत से लाल हुआ और बड़दाश्ट की हद पार हुई यगदम उपीछे मुड़ी और जोरदार थपड़ इस शक्स के गाल पर मारा इसकी हरकत पर वहां मौझूद लोग भका बका रह गए थे और इस शक्स की आंके हैरान रह गए यगदम उसे समझ नहीं आई कि पल भर में क्या हुआ था मारिया मुझे लाल चहरा बहुत प्यारा लगता है इसलिए मैं चहरे लाल करने में बहुत एक्सपर्ट हो और देखो आज मैंने एक शक्स की खुआईश पूरी कर दी और मिस्टर तुम लाल रंग की दिवाने कैसा लगा लाल रंग लाल रंग आखिर अपना कमाल कर गया उमीद करती हूँ तुमें भी इस रंग में अच्छी खासी खुशी दी होगी और शेयर दोबारा लाल रंग की खुआईश तुम कभी नहीं करोगे तमस्कराना अंदाज में कहते वो मारी का हाथ पकड़े सीडियो की जानी बढ़ गई हमदान संपाट चहरा लियों से जाता देखता रह गया ड़गी की जुरत उसे तैश दिला गई थी सीडियों से नीचे जाते हुए वो मसलसल मारीया को बाते सुना रही थी खुदा लोग इनको लगता है औरत को देखने के अलावा और कोई काम नहीं होता वो मुह ही मुह में बढ़ बढ़ाई अब क्या होगा मुंतहा अब किसके शामत आई है मारीया ने बेचागी से पुछा वो देखो एक और लफंगा मुझे ताड़ने में मसरूफ है इसका तो मैं अभी बताती हूँ इससे पहले वो नीचे उतरती मारीया ने इसका हाथ पकड़ कर रोका मुंतहा ने गुस्टे से हाथ चुड़वाया और पीछे की तरफ मुर कर उपर की जाने देखा और इसी हाथ के इशारे से पांच उंडियों का इशारा दे कर उसे लानक भीजी थी मुकाबिर शक्स इसकी हरकत पर हैरान हुआ था और खुद को मलामत किया आगे बढ़ गया और मुन्तहा नीचे की जानीब आकर तेज कदमों से बाहर मौझूद गाड़ी का दर्वाजा खोल कर धप करके गाड़ी की पिछली सीट पर बैठी थी और जोर से दर्वाजा बन किया गाड़ी के बोनट के करीब मौझूद खड़ा वो सिग्रेट के गहरे कश लेता हाशिर तीखे चतून लिए मुन्तहा के जानीब बुरा था मैंने कुछ नहीं किया क्या बततमीजी की है मैंने जो आप ऐसा बोल रहे है घुस्से की शिदध भरी मुन्तहा ने आज हाशिर का भी लहाज नहीं किया मुंतहा, हाशिर महस चिला कर रह गया लेकिन आज मुंतहां की आँखों में कोई डर, कोई नवी नहीं थी और यही चीज हाशिर को हैरान कर गई तुमसे बहस करना बेकार है गाड़ी को स्पीड में लेकर सपार चेहरे के संग गाड़ी जिराय करता रहा मारिया को इसने हाशिर को कुछ भी बताने से मना किया था मारिया बजित थी लेकिन मुंतहा ने उसे अपनी कसम दे कर चुप करवा दिया था पूरा सफर एक नामोनूस सी खामुशी में कटा था सीरियो पर मوجود शक्स को मज़ा ना चखाने का अफसोस वो तवाम सफर के दौरान करती रही और इस अफसोस में वो हाशिर को भी भूल गई थी रेस्टोरंट से निकल कर वो अपनी गारी के जानिब बढ़ा मॉल पर नज़र पड़ते ही उसे समरीन बेगम के लिए कुछ खरीदने का ख्याल आया था ड्रैवर को वही वेट करने का कहकर वो मॉल के जानिब बढ़ गया किसमत भी शायद आज उसे यहां अलाना चाहती थी मॉल में दाखिल होते ही इसकी नज़र बेरादी में सामने मौजूद दो लड़कियों के जानिब गई थी और आँखे सुर्ख हिजाब में मलबूस लड़की पर जमी थी बिना लोगों की परवा किये वो अपने साथ मौजूद लड़की से बहस में मगन सीरियों के जानिब आकर नीचे आ रही थी गाजान के कदम बेसाखता आगे बढ़े थे और दूसरी जानिब से उपर जाती सीरियों के जानिब बढ़ा लेकिन नजरे अब भी इस लड़की पर जमी थी अपनी बेख्तियारी का उसे एहसास भी नहीं हुआ और दिलने बेसाखता इसके साथ की तमना की थी 28 साला जिन्दगी में ये पहली मनतबा था कि कोई लड़की अपनी लापरवाई में इसके दिल पर वार कर गई थी उपर के जानिब जाता अपने दाएं जानिब देखने में मगण था इस लड़की के नजर भी गाजान पर पड़ी और इसके चहरे पर सक्त तास्रात नुमाया हुए एक साथ मौजूद लड़की ने बेसाखता इसका हाथ थाम कर उसे रोका लेकिन इसकी अगली हरकत गाजान को सट पटाने पर मजबूर कर गई और इसकी जुरत पर हैरत के साथ उसे हसी बे आई थी हाथ की पांच उंगलिया इसने लानत के अंदाज में इसकी जानिब की थी गाजान ने फौरान रुख फेरा और उपर की जानिब बढ़ गया लेकिन इसके कदम थमे थे कुछ सोचकर वो दोबारा नीचे की जानिब आया दिलने दोबारा इस हसीन मुखडा देखने की खौईश की थी अपनी खौईश पर लब्बेक कहता वो नीचे आया लेकिन वो लड़की वहां मौझूद नहीं थी इदर उधर नजरे दोड़ा आये इसने मुंतहा को तलाशा लेकिन वो नजर नहीं आई तेजी सी वो मौल के दर्वाजे से बाहर निकला था सुरुक रंका वो आचल उसे गाड़ी में बैठते नजर आया सया पराड़ो उसे जानी पहचानी लगी लेकिन याद नहीं आया कि किसकी थी चर्ण सेकर में वो गाड़ी आगे जा चुकी थी और वो वहाँ दिवानों की तरह इस गाड़ी को देखने में मगन हुआ था इसकी हिम्मत कैसे हुए मुझ पर हाथ उठाने की इस लड़की की इतनी जुर्रक कैसे हुई किसमे मुझे थपड मारा गाजान सिद्धी के भाई पर हाथ उठाया समझती क्या है वो अपने आपको इसको मैं छोड़ूंगा नहीं इसकी तो मैं एक दम हो चिलाया था और तेजी से आगे बढ़ा था कैसे शानी ने कंदे से धामा था रुक जाओ हमदान अगर तू गया तो लोग तुझे ही मौर देर्जाम ठहराएंगे इसलिए चुप करके यहां से चलते हैं शानी से उन्हें उसे रोका था और वो तूने एक जानी बढ़ गए गलती तेरी ही है अली ने उसे टोका ग्राउन फ्रोर पर आती हमदान ने अपना हाथ चुड़ाया और अली के गिराबान से पकड़ा आँखे इस वक्त शिद्ध गिरिया से लाल हो रही थी अपनी बकवास बन कर ले मेरा दिमाग खराब है इस वक्त ये ना हो मेरा हाथ उट जाए आँखों में आँखे डाले इसने अली को वान किया ओके काम डाउन मैं कुछ नहीं बोल रहा अली ने इस वक्त चुप रहना ही जरूरी समझा तू रिलेक्स हो जा शानी पानी लेकर आ जल्दी से अली ने शानी को इशारा किया मैं जा रहा हूँ मुझे इस वक्त कुछ अच्छा नहीं लग रहा मुझे जाना चाहिए वनना मैं कुछ कर दूँगा बालों में हाथ फिरता वा जुनूनी अंदास में बोल रहा था अली को एक जानिब करके वो हाल के दर्वाजे के जानिब बढ़ा था जब सामने से आते गाजान से इसकी टकर हो गई अंदे हो क्या देखकर नहीं चल सकता क्या बिना गाजान के जानिब देखे हो बोलता चला गया अपने सामने हमदान को देखकर हो चौंका हमदान तुम यहां क्या कर रही हो भाई आप यहां हमदान भी चौंका था और अपनी बत्तमीजी पर शर्मिंदा हुआ था वही तो मैं तुम से पोच रहा हूँ और ये क्या हुलिया बनाया हुआ है गाजान ने इसके सुर्क चहरे और पोनी में बंदे बालों की जाने भी शारा किया यगदम वो आगे बढ़कर गाजान के कले लगा और शिद्दत से उसे अपने बाजों में भीचा इस वक्त गाजान का करीब रहना ही इसका गुस्सा कम कर सकता था क्या हुआ गाजान ने अपने दोनों हाथ इसके गिर्द लपेटे हमदान बताओ मुझे क्या हुआ है सब ठीक तो है भाई जब्त से वो भाई कहकर खामुश हुआ और गिर्फ्त मजीद सकत की हमदान बताओ मुझे क्या हुआ है क्यो ऐसे बढ़ताओ कर रहे हो गाजान के सवाल पर वो होश में आया था और खुद पर जब्त किये इसने खुद को संभाला और सीधा हुआ भाई हुआ कुछ नहीं बस आपको देखकर बंदय वश्र एमोशनल हो गया सुबा आपसे मिले बगर घर से निकला था तो बस सब सैट सैट लग रहा था अब आपको देख लिया तो बस दिमाग में रोशन हुई थी चहरे पर जरा सी मस्कुरहाट चमकी गाजान के चहरे पर मस्कुरहाट देखकर उसे शदीद हैरत हुई माउम के लिए शॉपिंग करने आया था इससे पहले उँ मजीद तफसिर बताता कि दर्मियान में ही फोन डिंग हुआ लेकिन क्या भाई खेर तो है हमदान ने गाजान से इस तफसार किया वेट कॉल रिस्यू कर लो इंपोर्टन्ट है हमदान महज अजबात में सरिलाग कर रह गया हमदान ने भी आँखी मेच कर खुद को कमपोस किया भाई के सामने वो इस लड़की की हरकत का जिकर नहीं कर सकता था गाजान काना इसकी गुस्से को कम कर गया वरना वो आज गुस्से में सब तबहाव बरबार कर देता कुछ देर बाद कॉल सुनकर वो दोबारा पीछे मुरा था घर चल बात करते हैं फिर बाद में हमदान के कंदे पर थबकी देकर्स ने कहा भाई आप जाएं मुझे एक इंपोर्टन काम के लिए जाना है रात तक आ जाओंगा खाना आपके साथ ही खाओंगा आप बेफिकर रहे जबरदस्ती मुझकरा सजाय इसने कहा इस वक्त वो गाजान के साथ नहीं जा सकता था वरना कुछ न कुछ गल्लत जरूर हो जाता गाजान भी बहस करना जरूरी नहीं समझा और ओके कहते वहां से जाने के लिए निकला जब पीछे से हमदान ने से दोबारा वाज लगाई भाई रुके गाजान के करीब आइस ने दोबारा शिद्दत से गाजान को गले लगाया I love you so much भाई Love you more than everything गाजान को आठ हमदान को रवया चौका रहा था खेर तो है आज भाई बहुत प्यार आ रहा है भाई पर और जगे देख लो सब हमारे जानी मुतवज़े हैं कुछ खयार कर लो गाजान ने इसकी दवज़े इर्दगे दिलवाई थी उपस भाई मुझे अंदाजा नहीं था जीब कर वो पीछे हुआ गाजान महद मुस्कुरा कर वहां से निकलता चला गया सर से मेरी बात हो चुकी है जवैया वो लोन के लिए मान गये है अरीबा ने जवैया को खुशी की खबर सुनाए थैंक्यू अरीबा मुझे उमीद नहीं थी कि मुझे इतनी जल्दी लोन मिल जाएगा मैं तुम्हारा यह अहसान कभी नहीं भूलूंगी और मैं इसका अहसान का बडला चुका कर रहूंगी जवैया के चेहरे पर इस वक्त अलोही चमक थी मतानत से कहती वा अरीबा की शुकर गजार हुई अब तुम मेरी दोस्त बन चुकी हो और दोस्ती में फॉर्मिलिटीज नहीं निभाई जाती और जब भी किसी मदद की जरूरत हो मुझे जरूर बताना मैं हर मुम्किन कोशिश करूँगी अरीबा ने अपने धीमे लहजे में उसे समझाया और जवेरिया महिज मुस्कुरा कर रह गई आगे जाकर यकीनन कोई न कोई हाथसा इन्हें जोडने वाला था गर में दाखिन होते ही मुन्तहा दर्वाजा खोल कर तेजी से अंदर के जानी बढ़ गई बिना कुछ बोले बिना किसी चीज़ को हाथ लगाए वो सीधा अपने कमरे में आई थी लाउंज में इस वक कोई भी नहीं था और मुन्तहा ने शुकर अदा किया था कि ताई अमी और आगाचान लाउंज में मौजूद नहीं थे वरना इनको अंदाजा हो जाता कि मुन्तहा के साथ कुछ हुआ है और आज वो क्या कार्णाम अंजाम दे कर आई है कमरे में आकर हैंड बैक बैट पर फेका था और कमर पर हाथ रखकर इधर से उधर चक्कर लगा कर इसने गुसा कम करना चाहा लेकिन हमदान की बत्तमीजी और इस आदमी का उसे कुछना मुन्तहा के गुसे को मज़ीद बढ़ा रहा था घटिया इंसान लार रंग देखना था न तुम्हें अच्छे से देख लिया होगा ना जाने कहां से आ जाते हैं बेहुद लो तखयूल में ही वो मौल वाले लड़के से मुखाती हुई आज का दिन ही मुखूल था एक से एक घटिया लोग इस दुनिया में है वो सीडिया वाला आदमी बस दोबारा मेरे सामने आ जाए नानी याद ना करवाई तो मेरा नाम भी मुन्तहा सुल्तान ही उफ क्यों था आज का दिन इतना बुरा जर लाते हुए वो बैट पर बैठी थी और साइट टेबल से पानी का गिलास भर कर एक सांस में फटम किया पानी पीकर हवास कुछ बहाल हुए तो आज का अपना हाशिर के साथ रवाईया याद आया और जबान दातों तले दबाई और सर पर चपत रसीत की उफ ये मैंने क्या कर दिया इन थड़कियों का गुस्सा हाशिर परतार दिया हाई अल्ला जी हाशिर तो पहले ही मुझसे दूर दूर और उलचे उलचे रहते हैं अब तो और भी दूर हो जाएंगे मैं भी ना कुछ ज़्यादा ही बोल जाती हूँ अब ना जाने क्या होगा हाशिर तो मेरी जानिब अब नहीं देखेंगे ये सब इन दो थड़कियों के वज़े से हुआ है ना वो आज मेरे सामने आती और ना मेरा मेकप खरीदने का इरादा तबाह होता और ना ही मैं हाशिर से बत्तमीजी करती कास्मेटिक्स ना खरीदने का मलाल उसे शिद्दत से हुआ था अब तो हाशिर लेकर भी नहीं जाएंगे मुझे अब मैं किसे न्यू शेट्स के लिपिस्टिक लूँगी हाथ की उंगलिया मरोड़ती वो मेकप ना लेने पर पश्टा रही थी ये सब इन दो ठड़कियों के वज़े से हुआ है अल्ला पूछे तुम दोनों को तुम्हारी वज़े से मेरा सारा प्लैन अधूरा रह गया तीसरी मरतबा इसने इन दोनों को दिली दिल में सखत सुस्त सुनाई थी बैट पर लेट कर वो इन दोनों को सोचते हुए कुछ तेर गहरी नीन में गर्क हो गई थी मॉल में इन्हें छोडने के बाद वो आगे बढ़ा ही था जब इसके नमबर पर आफिस से कॉल आई थी अरीबा ने उसे जवेरिया के बारे में सब तफसील से बता दिया था जवेरिया का नाम सुनते ही इसके चहरे पर खुशगवार मुसकान चमकी थी लेकिन इसके हालात का सुनकर उसे अफसोस भी हुआ अरीबा आप मिस जवेरिया को लोन दे दे और इनके पेपर्स पर साइन जरूर करवा दिये जेगा लोन का कहकर इसने बाकी आफिस के मामलाद का पूछा था जिसका अरीबा ने तसलिफ बख्ष जवाब दिया था मज़ीद कुछ कहे इसने फोन बन किया और सज़ाद साफ से मिटिंग्स वगएरा के मामलाद डिसकस किये वो वही ठहर गया कौल बन करके वो बोनट के पास खड़ा होकर जवेरिया को सोचने में मगन था और वक्त गुसरने का उसे एहसास भी नहीं हो पाया लेकिन आज मुंतहा का बोलना बलकि बिना डरे बोलना हाशिर को चौंका गया था मारिया के सामने और चुप कर गया लेकिन मुंतहा से बत्तमीजी का जवाब और लेने वाला था मुंतहा सुल्तान मैं आज चुप कर गया लेकिन याद रखना तुम्हें इसका बदला देना ही होगा तुम्हें मेरी साथ बत्तमीजी करके अच्छा नहीं किया आज की मेरी खामुशी का तुम इससे पहले नाजायस भाइदा उठाओ तुम्हारी जुबान का कुछ लाज करना ही होगा सिगरेट के गहरे कश लेता और आज के इस पहर अपने बदले की सोच रहा था कौन थी वो लड़की इसकी हमत कैसी ही मुझ पर हाथ उठाने की इसको मैं छोड़ूंगा नहीं हमदान सिद्धी के पर हाथ उठाने की जुड़त कैसी हुई इसकी तुम जो भी थी तुम्हें मैं पाताल से भी ढून कर सजा दूँगा लेट में अकेला बैठा वो दोपैर हुए वाके पर कोड रहा था तुमने गाजान सिद्धी के भाई पर हाथ उठाया है शराब के गून भरता वो इस वक जुनूनी हो रहा था मन में बस एक ही खुएच सर उठा रही थी किसी तरह वो लड़की सामने आ जाए और उसे तबाह बर्बाद कर दे तुम्हारे इज़त की धचिया ना उड़ाई तो मेरा नाम हमदान सिद्धी की नहीं आज से तुम्हारे बुरे दिन शुरू मैं तुम्हारा पता तो लगा कर रहूँगा मौत की भीख माँगोगी लेकिन मौत नहीं दूँगा मैं तुम्हें अपने संगीन लफजों का उसे शराब के नशे में कुछ अहसास नहीं हो रहा था मुसलसल फ्लेट की बेल की वज़े से वो लोड़ खडाता हुआ दर्वाजे तक पहुँचा जहां एक मौडरन सी लड़की चुस्त लिबास में मलबूस हमदान के लिए ही आई थी वाली ने स्पेशल इसके लिए उसे भीज़ा था फोन करके इस नहीं लड़की को भीजने का कहा था आगे बढ़कर लड़की को सकती से बांगों में भीज़े वो अंदर बेडरूम की जानी बढ़ा गया रात के गहरे अंधेरे में बिना भूग प्यास और सरजी का खयार किये वो लॉन में बैठा सिक्रेट सुलगाए इस एक मनजर को सोच रहा था चहरे पर इस पांच उंगलियों वाली हरकत का सोच कर इसके चहरे पर बारहा मस्कुरहाट चमकी थी और सोचते सोचते हो ना जाने कितने सिक्रेट फूंक चुका था एक ही मनजर जैसे आँखों के आगे जम कर रह गया था उलाल हिजाब में वो चांद चहरा गाजान की रीन उड़ा कर ले गया दिल की धरकन में वाज़े फर्द महसूस हुआ था जैसे इसका दिल एक सुकूत नमा जील की मानिन था जिसमो लाल हिजाबी चहरा अपनी एक जलक से पत्थर फेक कर इस जील के पानी को मनतशर कर गया इसके दिल को लड़काने का सबब बन गया अपनी तलाश उसे खतम होती नजर आ रही थी दिल से बस एक ही दुआ निकल रही थी कि वो उसे मिल जाए इसके किसमत का रोशन सितारा बन जाए और ये डर भी था कि कहीं वो किसी और की किसमत का चान बन कर इससे दूर भी ना चली जाए सितारे तो बहुत मिल जाते हैं लेकिन यहां बात चान की थी जो सिफ एक अकेला है जिसे हासल करना हर कोई चाहता है लेकिन वो होता सिर्फ एक ही किसमत में और किसमत का धनी शक्सी इस चान का हगदार होता है काजान की खौइश ही किसमत का धनी बनने की थी आप जो भी थी जहां से भी आई थी मैं आपको तलाश कर लूँगा एक अकिदत थी इसके लहजे में अगर मुंधा जैसी कोई लड़की या अकिदत भरांदास कभी सुन लेती तो इस चक्स के कदमों में अपना दिल हार बैठती तमाम उमर दासी बन कर गुजारती लेकिन वो मुंधा सुल्तान थी अपने पिया की जोगन जिसे जोग लगाना पसंद था लेकिन किसी और का होना कभी गवारा नहीं था आस्मान की जानित देखे इसने अपने रफ से एक ही लतिजा की थी जो शायद कुबूलियत का दर्जा पा गई रात के इस पहर तीन लोग एक ही लड़की को तीन मुख्तलिफ अंदाज में सोच रहे थे एक की सोच में नफरत थी तो एक की सोच में बदला और जिसकी सोच सबसे पाकिज़त ही किसमत इससे ही इमतिहान लेने वाली थी दीरे से दरوازा खोलकर वो दूद का गिलास अंदर लिय दाखिल हुई और मुंतहा को सोता देखकर बेसाफता चहरे पर मुस्कुराहट आई मारिया से उन्होंने मुंतहा के बारे में पूछा था मुंतहा कहां है मारिया कौफी देर मुंतहा के ना नजर आने पर उन्होंने मारिया से पुछा जिसके जवाब में मारिया ने इस वाके को छोड़ कर सारी तफसिल वताई थी इसके खाना खाने का ना सुनकर वो जिए अगदम परिशान हुई थी दूत का गिलास लिए हो मुंतहा के कमरे के जानी बढ़ गई मेरी बच्ची करीब जुपकर पेशानी पर बोसा देकर उसीधी हुई और इसकी चीजों को देखने लगी जो एक तरतीब से सैट थी बैट पर एक हैंड बेग ही सिर्फ कमरे में अपनी जगे से हट कर पड़ा था पर बाकी चीज़े एक तरीके से सजी मुंतहा के सुगरपन का आला सुबूत थी ड्रेसर पर सजे एक से एक मेकप ब्रैंड की चीज़े जिनको एक तरतीब से इस तरह सेट किया गया था कि किसी चीज़ के गिरने का खचा नहीं था लिपस्टिक को एक बाक्स में तरतीब में रखा गया था हर कलर की आसानी से पहचान हो परफ्यूम को एक चानी सरकल की तरह जोड कर एक फूल नुमा दाइरे बना दिया था बाकी लौाजमात रेक में सजे अपनी शान और शौकत जाहर कर रहे थे मुन्तहा का एक ही शौक था जिस पर उक भी कमप्रोमाइस नहीं कर पाई थी जूबिया बेगम को याद था बच्पन में उनकी लिपस्टिक अक्सर पूरे फेस पर लगा लेती थी और पूरे घर में घूम कर सब को हसने पर मजबूर कर देती थी एक वाहे धाशिर था जिसे शुरू से मुन्तहा से कोई बेर था मुन्तहा की मेकप करने से उसे चिड़ थी अक्सर वो बेश्टर वो जूबिया बेगम को मुन्तहा की मेकप की वज़े से टोकता था जबकि जूबिया बेगम मुस्करा कर रह जाती 20 साल तक वो जूबिया बेगम के करीब रहा था लेकिन फिर आहस्ता आहस्ता वो दूर होते होते बहुत दूर जा चुका था यगदम वो अपने ख्यालात से बाहर आई और मुंतहा पर एक मीठी नज़र डाले वो वाड़ॉप की जानी बढ़ गई सजे मुंतहा के कप्ड़े जूविया बगऑम को हसने पर मجबور करके हर कलर की शॉर्ट फ्रॉप इसके वाड़ॉप में सजी थी जिद करके इसने तकरेबं शॉर्ट फ्रॉप के साथ गहरदार सलवार जिद करके बनवाई थी जूबिया बेगम को इसकी मनतख पसंद नहीं आई थो उन्होंने मना किया लेकिन मुनतखा ने जिद नहीं छोड़ी आगा जान की लाडली पोती होने का फायदा उठा कर और आर्ट कलर्ड में मुक्तलिफ स्टाइल में शॉर्ट फ्रॉग डिजाइन करवाई थी आज भी वो उसका हैंड बेग उठा कर उन्होंने अलमारी में रखर वापस मुड़ी मुनतखा कमले में किसी की मौजूद की महसूस करके कसमस आई थी और कुछ दिर बाद मुकमल नीन से बेदार होकर जूबिया बेगम को देख रही थी उठ गई तुम मुस्कुराहट के संग मुनतखा के करीब आई जी अम्मी उठ गई जमाई रोकते इसने जूबिया बेगम को जवाब दिया मारिया ने बताया कि तुम आते ही रूम में आ गई और शॉपिंग भी नहीं दिखाई सबको कुछ हुआ है क्या हाशिर बेटे ने कुछ कहा है जूबिया बेगम ने धीमे से एकतिफार किया जूबिया बेगम की बात से दोपहर का तमाम वाकिया इसके जहन में घुम गया और वो तफसिलन जूबिया बेगम को सब बताती चली गई जूबिया बेगम की आँके हैरत से फैली थी माँ से इसने कुछ छुपाना सीखा ही नहीं था मुंतः बेटा आपने हाशिर को तो इस बारे में नहीं बताया नहीं अम्मी मैंने इने कुछ नहीं बताया वो पहले ही मुझसे सक्त मुतनफर है गाड़ी में भी हमारी बहस हो गई अब वो नाराज हो गए है और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ एक और परिशानी इसने जूबिया बेगम के सामने रखी थी मुन्तवा उल्टे काम तो आप फर्ज निभा कर करती हो हाशिर बेटे के साथ आपने बत्तमीजी क्यों की जूबिया बेगम ने सक्ती से पुछा अम्मी बस उन लफंगों का गुसा मैंने हाशिर पर उतार दिया अब मुझे अपनी गल्ती का हिसास हो रहा है अम्मी आप बताएं मैं क्या करूँ हाशिर तो नारास हो गए है जूबिया बेगम के दोनों हाथ पकड़े वो हलकान हुई कुछ नहीं होता तुम उसे सौरी कर लेना वो बहुत अच्छा बच्चा है मान जाएगा जूबिया बेगम ने कहे कर आँखे चुराई थी जानती थी हाशिर पिछले दस सालों से इनसे दूर चा चुका था अम्मी वो मान जाएंगे ना मुंतभा ने दोबारा तसली चाही थी हाँ वो मान जाएगा बस तुम मना लेना गाल पर हतेरी रखे नोंने मुंतभा को सुकून का पहलू अता किया जरा सा मुस्कुराती वो दूद कर गिलास लबों से लगा गई मौम हमदान नहीं आया भी तक क्या आपको बताया इसने कुछ समरीन बेगम के कमरे में दाकिल होकर इसने पूछा था जहां समरीन बेगम फोन हाथ में पकड़े चकर काट रही थी लौन से उठकर वो अंदर की जाने बढ़ा था कि पोर्च पर इसकी नजर पड़ी हमदान की काड़ी वहां मौझूद नहीं थी और इसके मताबिक डिनर तक इसने पहुँचना था लेकिन रात के वारा बच चुके थे और हमदान का कुछ अता पता नहीं था बारहा इसके नमबर पर ट्राइ किया लेकिन नो रिस्पॉंस कुछ सोच कर वो समरीन बेगम के कमरे के जाने बाया नहीं बेटा मुझे तो इसने कुछ नहीं कहा मलकी दो पहर भी जल्दी में था बस यही कह कर गया कि दोस्तों के साथ जा रहा हूँ जानते भी हो हवा के घुडे पर सवार रहता है बस यही पता कर चला गया वो अब तक आया भी नहीं मैं भी इसके नमबर पर ट्राइ कर रही थी लेकिन कोई जवाब मौसूल नहीं हो रहा बस अल्ला पाक सब खैर करे यह लड़का हमेशा जान सूली पर लड़का कर रखता है तुम अली को फोन करो शायद इसके साथ हो समरीन बेकम की बात पर मतफिक होकर इसने अली का नमबर डायल किया कुछ देर बाद अली के आवास फोन में सुनाई दी अली हमदान तुम्हारे साथ है मात्य पर बल डाले भारी आवास से इसने अली से इस तफसार किया अली से लहजे पर यह अखलक सिम्टा था और खुद को कमपोस करके इसने काजान को तफसीली जवाब दिया जो हमदान के बकौल के वो आज रात इधर ही रहेगा और इस वक्त वो गहरी नीन में है अली ने बात करो बदल कर गाजान को तसली बक्ष जवाब दिया भाई वो सो रहा है अगर आप कहते हैं तो मैं उसे उठा देता हूँ नहीं रहने दो अगर सो रहा है तो उसे तंग ना करो और सुबह उठे तो उसे कहना कॉल करें मुझे अपनी बात कहकर बिना मकाबल की सुनें वो कॉल कार गया मॉम वो आज अली की तरफ है कल आता है तो मैं उसे समझाओंगा आज फिलाल रेस्ट करें शब बखेर दीमी मुस्करहाट की संग कहता वो अपने कमरे की चानी बढ़ गया नाश्टी की टेबल पर इस वक्त सब मौजूद मारिया की निकाह को ही डिसकस कर रहे थे आगाचान सब इंतिजाम हो चुके है लॉन में डेकोरेशन भी कल तक हो जाएगी और फुपु की कॉल आई थी कि कल तक वो भी यहा होगी हाश्र तफसिली जवाब दिये नाश्टी में मगन हुआ जब मौन्ताह ने बलेक काफिस की प्लेट के पास रखी हाश्र यह ताई अमी ने भेजी है मौन्ताह ने देमे से कहा मक पर नजर पढ़ती उसे हैरत हुई क्योंकि इस पर बड़े लबजों में सौरी लिखा गया था जिसका रुप हाश्र की जानिब था बाकी वाइट प्लेन मक की दूसरी साइड अगजान की जानिब थी ठैंक्यू कहकर इसने कप को एक जानिब कर दिया कप को दूर करते ही मुंतः ने लब दान्तों में दबाया और हाथ को मरोडा हाश्र का कप का जरा सा रुप चेंज करना सब को इस सौरी को जाहर कर देता और इसने इसकी जानि सवाले नजरों से देखना था जिसका जवाब मुंतः के पास बिल्कुल नहीं था और कोशिश करके भी वो घरवालों से इसका जिकर नहीं कर सकती थी नाश्टा करके वो उठा और मग लिये डाइनिंग हॉल से निकला मुंतहा के चहरे पर मस्कुराहत चमकी और वो भी एक्सक्यूस करती हाशिर के पीछे आये थी रहोधारी में आते ही वो रुका था और बेसाकता पीछे मुणा मुंतहा के कदम भी थमें हाशिर वापस इसके जाने बाया अपने करीब आता देखकर मुंतहा की जान हलक में अटकी थी चन्द कदम के फास्ले पर रुक कर वो मग को इसके सामने लाया तुम सोरी करना चाहती हो अपनी गलती का बच्टावा है ना तुम्हें सर्द अंदाज में कहकर वो मजीद नज्जिक आया और मुंतहा पीछे के जानने खिसकी बोलो माफी चाहती हो ना दोबारा सक्ती से गोया हो जी उधिरे से मन मनाई ये लो तुम्हारी माफी काफी कमग इसके सामने किया इसने साइड पर मौझूद पुलाब के पौदे में काफी उंडेली थी और कब कुछ दूर मौझूद बास्किट में फेका ये तुम्हारी काफी और माफी दोनों मैंने मिट्टी में चली गई उपस माफी तो बास्किट में गई समस्कराना अंदाज में कहते इसने मौन्टा की जानिद देखा मौन्टा जो दमकते चहरे के साथ हाशिर की माफी कुबल करने की मौन्तिजर थी हाशिर का अंदाज देखकर इसका रंग फीका पड़ा और आंखों में नमी चमकी आइंदा मेरे साथ बत्तमी सी करने से पहले सव बार सोचना मौन्टा सुल्तान मेरी खामुशी को कभी मेरी कमजोरी मत समझना महस मारिया की वज़े से मैं खामुश हुआ था वरना इसी वक्त मौ तोड़ जवाब देता अपनी जुबान को लगाम दो तो ही जिन्दगी पुरसूकून रहेगी वरना ये तुम्हारी खुशाल जिन्दगी गम में ना बदल दी तो मेरा नाम भी हाशिर नहीं आगे बढ़कर मौन्टा का मौ दबोचे इसने लबजों का जहर उंडेला था अपनी हरकतों से वो इस वक्त कहीं से भी एक पड़ा लिखा और समझदार इंसान नहीं लग रहा था हाशिर मू छोड़े हलक में आशों का फंदा अटका था बोलना उसे दुश्वार लग रहा था मौन्टा की आँखों में आशों देखकर हाथ की रखत कम ही और दिल को यगदम पच्टावा हुआ पहली मरतबा मुन्टा के आशों से बुरे लगे थे मोटे मोटे नैन कटोरों में आशों अजीब सी बेचैनी दे रहे थे यगदम इसने अपना हाथ खीचा और वहां से निकलता चला गया सुरकालो के संग बाजों से मूँ पोच्टी वो कमरे के जानी भागी थी डोर बेल के आवाज से इसके आँख खुली थी भारी होते सर के संग वो उठा और शर्ट पहने बाहर के जानी बढ़ा दर्वाजे पर अली और शानी को देखकर वो हैरान हुआ तुम लोग सुबा सुबा यहां क्या कर रहे हो हमदान माते पर बल डाले इन से इस्तफार किया यार तेरे भाई का रात को फोन आया था और वो काफी परेशान भी थे उन्होंने हमें फोन करके तुझे घर जल्दी भेजने का कहा है और हम इसलिए आये हैं के तुझ जल्द जल्द घर पहुँच जाए तुझे फोन तो तुने बंद कर दिया है अब जल्दी से रेडी हो और निकल यहां से अली ने उसे वहां से जल्द जल्द बेजना चाहा हाँ मैं चाहता हूँ भाई मेरा वेट कर रहे होंगे नाजुक गाल पर सुख उंग्यों के निशान वाज़े थे और गाल पर होती तकलीफ से बढ़कर दिल की तकलीफ थी सुख होती नाथ मसलसल रोने का पता दे रही थी जितना वो हालात को सुधाना चाहती थी इतने ही बिगड़ते जा रहे थे महबत को एक तरफ किये वो घर वालों की इज़त के डर से भी कभी हाशिर का रोया किसी को बता नहीं पाई थी अपनी जाद से ज़्यादा उसे अपने माबाब की परवा थी कुछ भी करके वो इस रिष्टे का निभाने का वादा कर बैठी थी लेकिन हाला तब हद से ज़्यादा गुजरते जा रहे थे हाशिर का दिन बदिन बिगरता रोया उसे अंदेशों में धकेर रहा था पहले वो एक खामोश समंदर की मानिन था लेकिन पिछले चन्द दिनों में वो एक मौशदार समंदर बन गया था महबत की हद पार करके वो इश्क की रहा पर कदम रख चुकी थी और इश्क में तो महबूब के सांस लेने का अंदाज भी अजबर हो जाता है कि किस अंदाज से लिया गया है लेकिन यहां सांस लेने का अंदाज तो क्या सांस लेने का रुख ही बदल चुका था तंस की तीर चलाना बाद बाद पर तनफर का इजहार करना मुंतहा सिल्टान को सब समझा गया था कि हाशिर तक जाते रास्तों का रुख बदल चुका है पहले जो रास्ता आसान था अब वहां परखार राहे अपने डेरा जमा चुकी थी कही हाशर किसी और को तो नहीं इससे पहले वो मजीद सोचती दिल की तकलीब बड़ी थी और सकती से इसका ख्याल जटका नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है सिर्फ ये मेरा वहम है वो जैसे भी है वो बेवफा नहीं हो सकते वो लाग जल्म कर सकते हैं लेकिन बेवफाई वो मरकर भी नहीं करेंगे अम्मी से बात करूँगी वही अब कुछ कर सकती है हाँ अम्मी मेरी मदद करेगी हाशर को मैं खुद से दूर नहीं जाने दूँगी नहीं अब हाशर के पास जाना जरूरी हो गया है अमी ही रुकसती की बात करेगी और हाशिर को मैं अपनी महबत से अपनी जानी मतवज़े कर लूँगी मेरी महबत की शिद्ध के आगे वो घुटने जरूर टेकेंगे एक बहाद दुराना फैसला इसने किया था अपनी सोचों के ताने बाने में उलजी वो सब कुछ बुला गई थी एकदम बाहर से मारिया की आवाज आई थी जैसे वो उसे पुकारते हुए कमरे की जानी बारे थी एकदम उठी थी और तेजी से वाश्रूम की जानी बढ़ गई अपनी तकलीफों किसी को नहीं दिखा सकती थी मूद होकर वो ड्रेसिंग के सामने खड़ी हुई और बीबी क्रीम फेस पर लगा कर इसने बागी के लौसमाद चहरे पर लगा कर उंग्लियों के निशान चुपाने चाहे थे दर्वाजे पर होती दस्तक पर इसने जबरदस्ती चहरे पर मस्कुराट सजा कर खुद को मगन जाहर किया मुंतहा मारिया कमरे में आती ही चिलाई थी तुम्हारी वज़े से मेरी अम्मी से बेज़ ज़ती हो गई उन्होंने कहा भी था कि मुंतहा को बला लो मेरे पर दीमी मुसकान लाई थी अच्छा हुआ तुम इसी लाइक हो तुम्हारी वज़े से कल मेरा मेक अप खरीदना अधूरा रह गया है मुंतहा बत्तमीज मेरी वज़े से नहीं बलकि उन दो लफंगों की वज़े से हुआ ये चुटकी काट कर इसने इंजाम अपने सर से उतारा खेर जो भी है कल का दिन ही बुरा था मुंतहा को फिर से वो शक्स यादाया बस वो दूसरा लफंगा मेरे सामने आ जाये न तो इसको मैंने छोड़ना नहीं है दान पीस्ते वो बोलकर ड्रेसिंग के आगे रखी चीजे सेट करने लगी बस कर जाओ मुंतहा इस हैंसम मैंन को अब बख़च दो इसको तुमने लानत का इतना अच्छा तोफ़ा दिया कि वो दोबारा किसी और के जाने देखने से पहले सो बार सोचेंगा तुम्हें वो हैंसम लग रहा था शरम करो गयर मर्द की तारिफ कर रही हो आफाक भाई को बताती हूँ वही तुम्हें सेट करेंगे तीकी नजरों से देखे इसने मारिया को सुनाय था एकदम इसके जहन में ढ़मा का हुआ अहो मारिया मैं तुम भूल गई ताई अम्मी ने मुझे तुम्हारा ड्रेस को सेट करने के लिए भिट बुलाया था और मैं देखो यहां तुमसे बाते करने पर लगी हूँ सर पर चबत मार कर वो हां से बाहा निकली और ताई अम्मा के कमरे के जानी बढ़ गई कुछ देर पहले हुए हादसे को मारिया की संगत में भुला चुकी थी या फिर अपने दिल को जूटी तसली देकर चहरे पर मुस्कान सजाई थी कहां से आ रहे हूँ तुम घर में दाकिल होते ही उसे गाजान की आवास सुनाई दी और इसके कदम थमे थे जैकेट को कंधे पर लटकाए वो सर जुकाए वही खड़ा हो गया बोल क्यों नहीं रहे हो तुम आपकी मरतबा उंचा बोला और हमदान के पास कहने को कुछ नहीं था उसको जवाब देते ना देखकर वो मजीद कुस्से में आया गाजान इसके नजदी काया और एक पंच इसके गाल पर मारा था पंच गाल पर लगने की वज़े से इसका सर एक जानिब जुका था और इसने खुद को गिरने से बचाया कुछ विकर है मौम की बोलो अब क्यों जबान बन करके खड़े हो गाजान ने आगे होकर इसका गिरेबान पकड़कर उसे अपने सामने सीधा किया दूसरे गाल पर एक और पंच रजीद किया हमदान को अपने गाल तूटता हुआ महसूस हुआ खुन का जायका मूमे महसूस हुआ था तुम्हारी वज़े से मैं सारी रात सो नहीं पाया और तुम वहां नेंके मज़े लूट रहे थे कमसकंद अपना फोन ही आउन कर लेते भाई I'm sorry I'm really sorry प्लीस आइंदा ऐसा नहीं होगा बस मेरी आँख लग गए थी तो मुझे कुछ समझ नहीं आया मैं आना चाहता था लेकिन अली ने रोक लिया मैं तो मैं वहीं रुख गया और आप मेरी वज़े से परिशान रहे सो सोरी भाई मुझे माफ कर दे ये एक दम हो आगे बढ़कर इसने काजान को गले लगाया गाजान को अपने रोये पर अपसोस हुआ था लेकिन गाजान को हमदान के लिए जरूरी भी लगा था ये लो अमा घर में दाकिल होते ही इसने रकम जारा बेगम के पास रखी थी अपने सामने एक मोटा लिफाफा देखकर वो खुशी से इनका चहरा चमका था हाई मेरी बच्ची तुने तो मेरी सारी परिशानी खतम कर दी इस आकिल के मुँपर मैं ये रकम मारूंगी और तेरी जान भी इससे बढ़ जाएगी जारा बेगम ने खड़े होकर जवेरिया का चटाचट चूमा था अमा बस करें जवेरिया को इनकी चापलोसी की अच्छी तरह समझ आ गई थी यगदम वो पीछे हटी थी और जारा बेगम ने उलिफाफ़ा अपनी बिगल में दबाया अमा ये रकम आप मामों को दे देना मैं जरा फिरेश हो जाओं मज़िद कोई बात किया बगर वो कमरे के जानी पड़ गई कमरे में दाकिल होते इसने दर्वाज़ा बंकिया और बैग में से आधी रकम निकाल कर इसने अल्मारी में च्छपाई थी सारी रकम उजारा बेगम के हाथ पर रखकर अपना नुकसान नहीं कर सकती थी इसलिए इसने आधी रकम मुश्किल वक्त के लिए रख ली थी अल्मारी में पैसे रखकर वो अपस मुड़ी जब इसकी नजर जमीन पर गिरे कार्ट पर पड़ी पैसे निकालने की वज़े से वो भी गिर कया था जबेरिया जो इस शक्स को भूलाने की कोशिश में थी कार्ट देखकर वो शक्स उसे फिर से याद आया और दिल की धरकर वाज़े बड़ी थी वो शक्स जॉंक की तरह इसके दिमाग पर चिपक चुपा गा था जिसको खुद से अलग करना हो उसे बहुत मुश्किल काम लग रहा था कार्ट उठा कर इसने दोबारा बैग में रखा और फिरेश होने वाश्रूम की जानी बढ़ गई आज भी वो कार्ट फेक न पाई थी दो दिन पर लगा कर उड़े थे गाजान ने अगले दिन ही हमदान से सौरी की थी अपने रवये का उसे अंदाज़त था कि उस्जादा ही ओवर रियर कर गया था डाइनिंग हॉल में तीनों अफराद खुशगप्पियों मसरूफ थे शादी की मौजू करूप आज भी गाजान की जानी बाया मुझे लग रहा है मेरी तलाश खतम हो चुकी है आप जानती है ना मुझे अपने लिए इन्फरादियत पसंद है तो समझ जाएं वो दुनिया की इन्फरादी लड़की मुझे मिल चुकी है हमदान का हाथ नाच्टे पर थमा था और दिमाग की रगे तनी थी चहरा जबत से लाल हो गया गाजान समरीन बेगम की जानी मतवज़ होने की वज़े से वो हमदान को सुर्ख चहरा देख नहीं पाया था कौन है वो लड़की और आपको कहां मिली कैसी है देखने में समरीन बेगम ने एक सांस में सारे सवाल पुछे खुशी इनके चहरे से छलक रही थी ओख माम मैं सब बताता हूँ इतना तो मैं भी नहीं जानता गाजान ने धीमे लहजे में कहकर नजर जुकाई थी बस कुछ दिन पहले मौल में देखा था इसके बाद नजर नहीं आई बस तलाश जारी है जिस दिन मिल गई सबसे पहले आपको इनके घर भीजूँगा गाजान ने तफसिलन समरीन बेगम को बताया माशालला बेटा मुझे बहुत बहुत खुशी हुई मैं बता नहीं सकती मेरी बरसों की मुराद पूरी होने वाली है समरीन बेगम ने उटकर बेसाफ़ता गाजान का माता चुमा था हमदान तुमाच चुप क्यों हो गाजान हमदान की चाने मतवज़ग हुआ हमदान मौल का नाम सुनकर चौंका था और उसे वो लड़की याद आई और चहरा मजीद जब्से से लाल हुआ गाजान की आवास सुनकर वो एकदम चौंका और चहरे पर जबर्दस्ती मुस्कुराहत लाकर गाजान को देखा भाई, डेट्स गुड नियूस खड़े होकर वो बेसाफ़ता गाजान की बाजु हिमाल कर गया लेकिन चहरे पर एक सर्दपन आया था गाजान ने भी दोनों हाथ हमदान के हाथों पर रखे थे और थोड़ा दबाव डाला अब तो खुश हो ना मैं शादी करने के लिए मान गया हूँ और हसीला भी पसंद कर ली है हमदान की दिन की हालत से बेखावर इसने खुशगवाई से पुछा जी जी भाई वो महस जी कहे कर रह गया भाई मैं रेड़ी हो जाओं फिर आफिस के लिए निकलना है धीमे से कहे कर वो कमरे की जानी बढ़ गया था कमरे में आकर इसने जोर से तरोजा बन किया और बैट पर बैट कर बाल मुठी में जखड़े दो गिलास पानी पीने के बाद भी इसका गुसा कम होने का नाम नहीं ले रहा था जलन का शदीद तास्र रग वोपे में उत्रा था शर्ट के सामने वाले बटन खोल कर इसने जैसे दिल की जलन को कम करना चाहा भाई को मुझसे बढ़कर वो लड़की पसंद आगी कैसे भाई को कोई लड़की पसंद आई क्यों और कैसे मुम्किन हो गया नहीं ये बहुत गलत है भाई इस लड़की से शादी नहीं करेंगे मेरी मर्जी से भाई की शादी होगी मैं भाई के लिए सब कुछ हूँ मुझसे बढ़कर इन के लिए कुछ सरूरी नहीं और होना भी नहीं चाहिए मैं ऐसा मौका आने ही नहीं दूँगा इनको मुझसे बढ़कर कुछ अजीज नहीं इनकी शादी मेरी मर्जी से होगी बस मेरी मर्जी से होगी मुझे भाई की शादी अब करवानी होंगी हाँ मैं ही करवाँगा एक बात को दहराता वो कमरे के चक्कर चर लगा रहा था यक्तम जहें ने एक सवाल इसके सामने रखा था जिसका इसके पास फिलहाल कोई जवाब नहीं था पर किस से होगी बालों में हाथ फेर कर वो एक नामुम्किन सी बात सोच रहा था लेकिन एक जिद एक धुन इसके सरफ पर सवार हो चुकी थी जुनूनी अंदाज में कहता वो एक दिवाना लग रहा था यकिनन अब कोई गहरा और अनोखा फैसला वो लेने वाला था गाड़ी एक जटके से सुनसान इलाके में रुकी थी सया जिन्स के साथ लेडिस कोट पहने वो बैक सीट पर बैठी लेपटॉप पर एक एहम फाइल देखने में मकल थी गाड़ी के रुकने पर चौंकी थी ड्रैवर क्या हुआ? सब खेरियत तो है लाइबा ने लेपटॉप एक जानिब करके ड्रैवर की जानिब देखा मैं पता नहीं अचानक क्या हुआ है मैं उदर कर देखता हूँ ड्रैवर लॉक खोल कर बाहर निकला और बोनट खोले आगे की जानिब जुका ही था कि गोली चलने की आवास इसके कान से टकराई यगदम गारी पर गोलियों के बोचार हुई थी लेकिन गोली का निशाना सिर्फ टायर्स और दर्वाजे थे लाइबा भी यगदम चीखी और नीचे के जानिब धुकी थी जिस्म डर की वज़े से सफ्ट सर्दी में भी पसीने में शराब और हुआ था चीख्ती चिलाती वो एकदम पागल हो रही थी मौत एकदम जैसे उसे अपने सामने नजर आई थी बलड प्रूफ कार की वज़े से गोली अंदर नहीं आ पाई थी लेकिन डर हर सोच पर हावी हो चुका था ड्राइवर ने भी एक जानिब मीचे सर जुका कर अपना बचाओ करना चाहा था कुछ देर बाद गोलीों की आवास बन हो चुकी थी और एक सया लिबास में लिप्टा शक्स एक पेपर शीशे पर चिपका चुका था और वहां से फ्रार हो गया लाइबा ज़्यादा देर हवास पर काबू नहीं रख पाई और होश वहास से बेगाना होती चली गए निकाह का दिन आखिर करीब आ ही चुका था सब बाते भुलाए बस अपने भाई का निकाह इंजुआए करना चाहती थी और मनतहा का यही मन मूजी रविया हाशिर को हैरत के साथ साथ गुसे में मबतला कर रहा था हाशिर को सखत लोहे की मानी लगती थी जिस पर जितनी भी चोट लगाएं इस पर कुछ असर नहीं होता हर तरीका इसने आजमाया था लेकिन मुंतहा ना जाने कि स्मिट्टी की बनी थी कि हाशिर की किसी बात का असर ही नहीं ले रही थी इस दिन कुछ देर तक ही उसे अपने लहजे पर पश्टावा हुआ था लेकिन कुछ देर बाद ही वो अपने खोल में सिम्टा था निकास एक दिन पहले सब लाउंज में बैठे ढोल की बचाने में मगन थे और ये भी मुंतहा का प्लान था अपने भाई के निकास की एक एक रस्मो निभाना चाहती थी तुबा वेगम सोफे पर बैठी मुंतहा की जानी भी मतवज़े थी लेकिन मतवज़े होने के अंदाज में एक अजब सर्द महरी थी और शाइना एक तरब बैठी अपने मुबाईल में मगन थी डाग गरीन लाउंग फ्रॉप पहने बालों का स्टालिश सा चूड़ा बनाए कानों में बड़े बड़े जुमके और अपने अजली अंदाज में मेकप से चहरे चमकाए वो वहां सबसे मनफर्द लग रही थी लेकिन दो अफराद की आँखों में वो काटों की तरह चुब रही थी लाउंग से थोड़ा दूर खड़े होकर वो मुन्ताह को ही देख रहा था चूँची आवाज में गाना गाने में मगन थी घर की सारी डेकुरेशन की जमेदारी इसकी थी अगजान के सक्त हुकम की वज़े से उन नौकरों की मौदूद्गी में ये काम करवाने पर मजबूर हो चुका था निकाह की रसम होते ही इसने यहां से निकलने का सोच लिया था मुन्ताह की हरकात इसमें ज़्यादा देर बरदाश्ट करने की हिमत नहीं थी इसकी नुकराई हसी फिज़ा में जलतरन बचा रही थी लेकिन इस शक्स के लिए वो एक क्रिया आवाज थी क्या शोर मचा रखा है आइस्ता आवाज में गाना कालो आप लोग और मुन्ताह तुम कभी कम भी हसलिया करो जब देखो कह कहे लगाती रहती हो बिटा बच्चियों के इतनी उचे कह कहे सूट नहीं करते शाइना को देखो कैसे खामोश और सुल्जे अंदास में बैठी है यगदम तुबा विगम उची आवाज में बोली इनके चहरे पर एक अलगी तनफुर था मुन्ताह का चहरा यगदम फीका पड़ा और इसके हाथ भी थमे थे हाशी को लगा था तैसे फुपू ने इसके दिल की बात कह दी हो एक नजर इसने शाइना पर डाली लेकिन फुपू की आखरी बात उसे जूट ही लगी लाउंज में एकदम खामोशी चाही थी तुबा तो बच्चियों को खुश भी देख लिया करो जब भी आती हो कुछ ना कुछ सुना करी जाती हो खुशी का मौका है जाहर है कह कह तो गुंजेंगे शाजिया बेगम को अपनी बेटी की आदात का अच्छे से अंदाजा था जानती थी कि वो कोई ना कोई उल्टी बात जरूर करेगी इसलिए वो थकावर्ड की वावजूद लाउंज में बैठी थी ताके इनकी बात का मूँ तोड जवाब दे सके शाजिया बेटा इधर आओ तुम कल से आई हो और इस मुहें मुबाइल में गुम हो इधर आओ कुई दे नानी के पास बैठो कुछ गाने वाने गाओ रौनक लगाओ शाजिया बेगम ने भी जैसे मुन्धा पर किये गए तंस का बड़ा लिया था शाजिया बेगम तुबा की कमजोरी अच्छे से जानती थी इसलिए उन्होंने कमजोर रख को ही पकड़ कर हिसाब बराबर किया शाजिया के चहरे पर यगदम बेज़ारी आई और इसने मदद तल्ब नज़रों से मा की चानिक देखा दादी की लाडली थी मुन्तहा सुल्तान तो दादी अपनी लाडली पोती की बेज़ज़ती कैसे होने देती आँखों ही आँखों में उन्होंने मुन्तहा को इशारा दिया था और मुन्तहा इंका इशारा समझ कर मुस्कुराई थी अरे जूबिया वो गाना तो लगा वो क्या है घाग रहा वो घाग रहा गाना लगो जरा मुन्तहा चल मेरी बच्ची डांस तो कर थोड़ी रौनक लगा कल तेरे भाई का निकाह है और कोई रौनक ही नहीं है दादी ने एक और फुल जड़ी तूबा वेगम की जानी फेंगी तूबा वेगम पहलो बदल कर रह गई मुंता हस्ती मस्कुराती अपनी दादी की खवाईश पूरी करती वह मौझूद कुछ नफोस के दिल जला कर राक कर गई लाउन से बाहर मौझूद हाशिर कोई मनजर नहायत नागावार घुसरा था मजीद देखने कि इसमे सकत नहीं थी बालो को मैसी बन बनाए वो कंबल खुद पर फैलाए गहरी नीन में मगन आने वाले को महसूस भी नहीं कर पाई थी मेकप की दिवानी मुंता ह सोते वक भी खुद को सवार का नीन की वादी में जाती थी जैसे खुआबों में हाशिर इस से मिलने आएगा बलेक मास्क पहने वो मुंताह के करीब जुका था कोई दूर खड़ा एक और वजूद ये सारा मंजर अपनी शराटी आँखों से देख रहा था मुंताह एकदम इसने मुंताह को पुरसरार आवाज में पुकारा लेकिन कुछ असर ना होता देख इसने दोबारा भारी आवाज में पुकारा अपने करीब भारी अजीब सी आवाज सुनकर वो कस्मसाई थी लेकिन नीन अब भी जहन पर हावी थी आँखें नीन की बोजल पन की वज़े से खुल नहीं पा रही थी थोड़ा सा कंबल बाजू से हटा कर इस सया हाले ने एक मसनुई कौकरोच इसके बाजू पर रखा था यगदम मुंतहा को बाजू पर कुछ रेंगता महसूस हुआ नीन से बोजल जहन हाथ पर कुछ रेंगता महसूस करके बेदार हो रहा था पाओं की निचली सतय पर भी जैसे कोई रेंगती हुई चीज महसूस हुई आंके पट से खुली थी और पाओं को ढटका था लेकिन जैसे वो चीज पाओं पर चिपक चुकी थी अपने सामने सया साय को देखकर वो चिखी थी और एक दम उठकर इसके सीने पर हाथ रखे उसे खुछ से दूर किया मुकाबिल मौजूद शक्स पीछे हटा था और मुन्ताह इसी बात का फायदा उठा कर बाहर की जानी भागी लेकिन दर्वाजे में किसी ने इसका वाजू पकड़ कर उसे रोका था मुन्ताह की जान हलक में आई थी और बेसाखता इसके जानी मुरी मुकाबिल मौजूद शक्स भी सया लिबास पहने मास्क चड़ाई हुए था लेकिन इसका मास्क अजीब बच्छकल था मुन्ताह की मुसे बेसाखता भूत का लवज निकला था भूत भूत चिलाती हो अपना हाथ चुडाने के कोशिश में थी जब पीछे से कमरे में मौजूद शक्स ने आकर मुन्ताह की गले पर चाकू रखा मुन्ताह की जान मजीद खुशक हुई थी यकदम वो जोर से चिलाई थी और अपनी पूरी ताकत लगा कर खुद को इनके चुंगल से निकाला और चीखती भी नीचे के जानी भागी वो दोनों साइब भी मुन्ताह के पीछे पीछे भागे थे शोर की आवास सुनकर सब तेजी से अपने अपने कमरों से बाहर की जानी भागे हाशर की आँख भी शोर से खुली थी किसी अनोनी के तहट वो तेजी से बाहर लाउंच में आया था मुंतहा की नजर हाशिर पर पढ़ते ही इसको कुछ हिम्मत मिली थी मजीद तेजी से वो नीचे की जानी बाकर हाशिर के सीने से लगी थी और अपनी बाजू सक्ती से इसके गिर्फ हिमायल किये थे हिचकिया लेती रोती आँखों के संग इसने हाशिर को पुकारा था हाशिर वो भूत है वो मुझे खा जाएगा तूटते लवन फाजों में कहती वो अपने बाजू सक्ती मजीद सक्ती से हिमायल करके सीने में मुझ चुपा गई हाशिर का दिल यगदम तेजी से धरका था हुझबू में बसा नर्म गरम वजूद दिल की हालत बदलने की वज़े बन गया बाजू खुदबगुत मुंतहा के गिर्द हायल किये मुंतहा की वेबाकी पर हका बका रह गया इस दिलेरी की उसे मुंतहा से उमीद नहीं थी अपनी बेख्तियारी की भी उसे उमीद नहीं थी क्या हुआ ये शोर कैसा आगाचान भी अपने कमरे से बाहरा आए और सामने दो काले लिबास मौजूद अजीब औ गरी भुलिये में मौजूद लोगों को देखकर चौंके थे आगाचान की आवास सुनकर इसने जल्दी से मुंतहा को खुद से अलग किया लेकिन मुंतहा खौफ के जेरे सर फिर भी इसकी बाजू से चिपकी थी आँके मसलती शायना ये मनजर देखकर कुड कर रह गी दिल में बस एक खौई चागी थी कि मुंतहा को वहां से गाइब कर दे कौन हो तुम एकदम हाशिर मुंतहा को खुद से दूर करके इनके जानी बाया और सक्ती से चिलनाया जूबिया बेगम ने तेजी से मुंतहा के करीब आकर उसे थामा दोनों नफोस को अपनी शामत पकी लगी थी इन्हें अंदाज़ा नहीं था कि मामला इस हद तक बिगड़ जाएगा यगदम दोनों ने अपने चहरे से मास खटाए हाशिर के कदम भी इनके मास खटने के साथ ही थम गए अशर हाशिर के चहरे पर यगदम नागावारी की बचाए खुशकवारी की कैफियत थावी हुई और वो तेजी से इसके गले लगा मुंतहा की नजर भी सामने उठी थी और वो हैरत के जेरे सर सुन सी हुई थी बलके जपकने की भी उसे फुरसत नहीं मिल पाई थी मुंतहा को अपनी जानी बाते देखकर वो अशर के पिछे चुपी थी तुम्हें तो मैं नहीं चोड़ूगी और अशर तुम एकदम आके बढ़कर इसकी बाजू पर मुक्के बरसाती वो अशर के चहरे पर मुस्कुरहाट लाई थी बाजो से पकड़कर अशर नहीं से रोका था हमेशा की तरह हाशर को मुंतहा का ये रवया अजीव लगा मारिया इस मौके का फाइदा उठाती तेजी से उपर की जानी भागी थी तुम्हें मैं आकर पूछती हूँ फिलाल उपर वाली का हाल हैवाल दर्याफ करके आती हूँ गुस्सा भरी आवाज में उसे आगह करती वो उपर की जानी बढ़ी अशर को जवाब दे करो सीधा उपर की जानी भागी और मारिया की अच्छी खासी दुरकत बना कर इसने सुकून लेना था कुछ अपनी बेश्तियारी में की गई हरकत की वज़े से वो हद दर्जे शर्मिंदगी महसूस कर रही थी दोबारा इसकी हाशर के सामने जाने की इहमत बागी नहीं रही थी इसलिए इसने उपर जाना ही जरूरी समझा था अशर से मिलने के बाद सब अफराद अपने कमरे में आराम करने चले गए लेकिन हाशर और अशर सुबह तक खुछ गप्पियों में मसरूफ रहे इसलिए वो अब तक गहरी नीम के मज़े रूट रहे थे दिन के बारा बचे मुंतहा और मारिया खाना बनाने की गरस से किचन में मौजूद थी जब तायम्मा ने उसे अशर के कमरे की जानिब भेजा मुंतहा बेटा अशर बचे को उठाओ जरा काफी लेट हो गया है सुबह भी नाच्टा के बिना सो गया था जाओ जरा उसे जगा कर आओ और मारिया तुम जरा जाओ हाशिर को बुला लाओ आज सब कुछ फाइनल करना है बाकी के काम आज हर हाल में पूरे करने है और शाम को मुंतहा से महंदी जरूर लवाना वन्ना तुम्हारी खेर नहीं तायमन हिदायत के साथ साथ आखिर में धंकी भी देड़ दी थी अशर को इसने ही फोन करके बुलाया था लेकिन अभी इस बात का किसी को पता नहीं था कमरा वो कली बिना किसी की नजर में आएं सेट कर चुकी थी लेकिन वो इतनी रात को आएगा और ऐसे डराएगा उसे अंदाजा नहीं था एक किसम की नेकी इसके गले पड़ चुकी थी लेकिन इसने भी ठान ली थी के बदला लेकर रहेगी तायमनी से नजर बचा कर इसने इसका इंतिजाम भी कर लिया था कमरे का दर्वाजा खोल कर वो अंदर दाकिल हुई हाथ में बरफ का बड़ा सा बाउल पकड़े वो अशर के नजदीक आई बरफ के छोटे छोटे चोटे टुकडे इसने बाउल में डाले थे बैट पर आरा तिच्चा लेटा वो गहरी नीन में गर्क था आगे होकर इसने जरा सा कंबल खीचा और सारी बरफ इसके सर और कमर पर उंडेल दी यगदम है बड़ा कर उता वो सर्दी से कपकपाया दिमाग एकदम जैसे सुन हो गया कुछ बरफ उतने की वज़े से शर्ट के अंदर चली गई थी मुन्तहा की नकराई हसी मुझे नहीं पता था मैं इतना इंजॉय करूंगी उफ अपनी हालत देखो क्या लग रहे हो कार्टून कहीं के दरवाजे के करीब खड़ी मुन्तहा ने इसकी जानी देखकर कहा था और हिंडल पर हाथ रखा था के ताके अशर के पहुँचने से पहली बाहर भाग जाए हवाज बहाल होते ही वो मुन्तहा की जानी बढ़ा मुन्तहा आपने ये अच्छा नहीं किया इतनी गहरी नीन में था और शाइना खवाब में थी है ना बाकी का जवाब मुन्तहा ने कहा ओह मैंने अशर को जगा दिया अशर मैंने बहुत इंजवाए किया हैंडल को जुकाए वो जबान चड़ा दी बाहर की जानी भागी थी अपने कमरे से निकलते हाशर की नज़र जैसे ही मुन्तहा पर पढ़ी सब देखकर साथ में आसमान पर जाप पहुचा था अशर ये क्या हो रहा है मजीद ये सब बरदाश करने की इसमें सकत नहीं थी हाशर की आवाज सुनकर मुन्तहा के कदम धमे थे और साथ ही जान भी जैसे खुश कुई थी जानती थी कि हाशर को यूँ शोर करना उल्टी सीधी हरकते करना नहीं पसंद और वो जानते बुचते वही हरकत कर गई थी कुछ भी नहीं भाई बस मुन्तहा ने छोटा सा मज़ाग किया था दरसल रात का बदला उतारा है उन्होंने अशर बिना हाशर के जाने देखे बोलते चला गया सौरी मुन्तहा की जुबान लड़ खड़ाई नजरे चुकाए वो हाशर के जवाब की मुन्तजर थी जाओ यहां से उची आवाज के संग इसने कहा मुन्तहा को वहां से जाने का हुकम दिया वो सौरी वो दोबारा मनमनाई थी तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा मैंने कहा जाओ मजीद उची आवाज सुनकर वो सहमी थी और आशू रोके वो तेजी से हाशर के करीब से गुजर कर भागती भी नीचे के जानिब चली गई अशर खयाल किया करो चोटी बच्ची नहीं है वो तो तुम ऐसे मजाग शुरू कर देते हो आएंदव ऐसी कोई हरकत न देखो मुन्तहा के जाने के बाद इसने अशर को तंबिया की थी वो महस जी कहकर कमरे के जानिब बढ़ गया सीडियों पर खड़ी शायना ने ये मनजर बहुत खुशी से देखा था और इसके शैतानी दिमाग को एक अच्छा मोहरा मिल चुका था किचन में आकर इसने सांस बहाल किया और आँखों की नमी रगड़ी थी और खुद को हद दर्जे नॉर्मल किया था जैसे कुछ हुआ ही नहीं है और इस कबर को खुदना मुंतहा के बस की बात नहीं थी मारिया भी इसके पीचे किचन में आई थी मुंतहा की हाशिर से हुई डांट वो सुन चुकी थी और उसे हाशिर पर गुस्सा भी आया था लेकिन बड़ा भाई हुने के वज़े से कुछ कह नहीं पाई थी लेकिन मुंतहा की दिल जोई करके शायद वो कुछ सुकून हासिल कर लेना चाहती थी मुंतहा सौरी भाई इतनी जोर से चिलाए थे वो तो शुकर है कि अशर भाई वहां मौजूद थे वरना आज तो अच्छी खासी बेज़दी हो जाती नजाने भाई इतना गुसा क्यूं करते है तुम बस दिल पर ना लिया करो वो शुरू से बहुत गुसे वाले है मारिया को समझ नहीं आ रही थी कि वो कैसे मुंतहा की दिल जोई करे मारिया तुम तो मुझे ऐसे समझा रहे है जैसे मैं इन से पहली मरतबा बेज़दी करवा कराई हूँ या फिर ये सब पहली बार तुल्ख मुस्कुराहट के संग इसने कहा था और तुम टेंशन ना लिया करो मैं इनको जानती हूँ वो बिलावजे गुस्सा नहीं करते गल्ती भी अक्सर मेरी ही होती है इसलिए तुम फिकर ना करो और ना ही परिशान हो ननत जी और होने वाली भाबी मुस्कुरा कर कहती हो सलाथ बनाने के लिए फिरिज में से सबजिया निकालने लगी तुम जाओ अपने कमरे में मैं कर लूँगी कल मेरे भाई का स्पेशल डे है और तुम्हारा भी आज रिस्ट करोगी तब ही कल अच्छी लगोगी शरारत के संग कहती इसने मारिया को वहां से भेज़ा था और खुद काम में मगन ही लेकिन लबो पर एक तिल को मस्कराहट थी मॉमी उची आवाज में चिलाती वो तुबा वेगम के कमरे में आई थी और धब करके बैट पर वैठी थी तुबा वेगम जो सामने एलिटी पर मूवी देखने में मगन थी शाइना का यूँ चीख कर बैठना तुबा वेगम को दहला गया ओफ शाइना बेबी डरा दिया आपनी मुझे क्या हुआ ऐसी क्या खबर लाई हो ममी ओफ मैं क्या बताओ मैं कितनी खुश हूँ आपको तो सुनकर जूम जाएगी शाइना ने चमकती आँखों किसंग तुबा वेगम की जानिब देखा कई तुम मुंता के खिलाब कोई खबर तो नहीं लाई हो तुबा वेगम ने आँखे सुकोर कर मारिया की जानिब देखा ओह ममी आप तो सच में बहुत जहीन है ममी आप कह रही थी न कि हमें मौका नहीं मिल रहा इन दोनों के दर्मियान फूट डलवाने का समझो मौका मिल गया चुटकी बचा कर इसमें तुबा बेगम की जानिब देखा ये मौका तो पहले भी था लेकिन उमौका खुट चल कर मेरे सामने आया है शाइना पहली आना बुझवाओ पहले ही मैं अबीचान की वज़े से डिप्रेस हूँ और आप है के और उलजा रही है अबीचान को तो ना जाने क्या चिड़ है मुझसे इस मुन्तहा की वज़े से मेरी इतनी इंसल्ट कर दी तुबा बेगम अभी तक इस गम में मुबतला मुवी देखकर इस गम को हलका करना चाह रही थी वालग बात है के गम हलका करने का अनुखा तरीका था कर निकाह के होते ही हम निकलेंगे मुझे यहां बिल्कुल नहीं रहना बलकि हाशिर भी रात तक शायद चला जाए तो ऐसा करेंगे इसके साथ ही चलेंगे ड्राइवर को मैं शाम में ही भेज़ दूँगी इस बाहने तुमें हाशिर के साथ वक्त गुसानने का मौका मिल जाएगा तुबा बेगम तो जैसे सब तैयारी करके बैठी थी नहीं नहीं ममी अभी मैं यहां से नहीं जाओंगी अभी मुझे यहां बहुत इंज्ड़ाय करना है आपको तो पता है मुझे यह घर कितना पसंद है मस्नुई सा शर्मा कर इसने तुबा बेगम को हैरान किया क्या यह मेरे हसीन कान क्या सुन रहे है शाइना और यहां रुकना चाह रही है उफ मुमी यह जगे मुझे खुद कह रही है यहां रुक जाओ और मुंतहा की बरबादी देखो शाइना मुस्कुराहट के संग इसने तुबा बेगम को तमाम तर तफसील बताई थी जो भी कुछ देर पहले मुंतहा के साथ हुआ था दोनों मावेटी सर जोडे मुंतहा की जिंदगी बरबाद करने का मुकमल एहद ले चुकी थी अशर बेटा आपको लिकाह का किसने बताया था डानिंग हॉल में बैठे आगाचान ने अशर से पुछा था इससे पहले अशर कुछ कहता जवाब मुंतहा की जानिब जाया था आगाचान मैंने बिलाया था अशर को मारिया का निका इसके भाई की गयर मौजूदगी में होता ये तो अच्छा नहीं था दीमी मुस्कुराइट किसन कहकर इसने पास्ते का बाउल अशर के सामने रखा अशर ने भी मुस्कुरा कर बाउल में से पास्ता प्लेट में डाला था हमें लगी रहा था कि ये नेक काम हमारी बेटी के अलावा कोई नहीं कर सकता लेकिन नेकी तो आप के ही गले पड़ गई अशर ने आपको भी डरा दिया शरारा तामे इस दहजे में कहते हैं उन्होंने मुंतहा की जानिब देखा जी आगचान आपको पता तो है आज कल नेकी का जमाना ही नहीं लेकिन फिर भी मैंने नेकी कर ली लेकिन आइड़ा मैं नेकी करने से पहले सौ मरतबा सोचूंगी तीखी नजरों से अशर की जानिब देखकर इसने एक खलका सा पंच इसके बाजू पर मारा आउच मुंतहा मेरा नाजुक कंदा तोड़ने के राद है क्या कंदे को सहलाता इसने मसनी अपसूर्दगी से कहकर मुंतहा को चिड़ाया हाँ तुम्हारा कंदा तो फूल है ना तो जरा सा हाथ लग जाने से तूट जाएगा मुंतहा ने दूबदो जवाब दिया प्लाउच में आते हाशिर ने वनजर देखा था लेकिन बिना कोई तासुख दिया वो चेयर पर बैठा था हाशिर के पीछे शाइना भी जल्द से आकर साथ वाली चेयर पर बैठी थी अशर के दिन की कली शाइना को सामने देखकर खिली थी मुंतहा ने हलका सा ठुका देकर इसको अपनी जान मतवज़े किया था हाशिर की जीरत निगहा ये सब देख रही थी लेकिन हो महस बरदाश्ट करके रह गया मुंतहा प्लीस मुझे भी पास्ता पास कर दो एक अदा से इसने मुंतहा को कहा था और हाँ जब काफी बनाओ तो मेरे लिए लाजमी बनाना वो क्या है ना मुझे भी हाशिर की तरह बलेक काफी बहुत पसंद है क्यों हाशिर मैं ठीक कह रही हूँ ना तुम तो जानते हो के मुझे बलेक काफी कितनी पसंद है इसने हाशिर से जवाब चाहा था और मुंतहा की जानी भी एक नज़र डाली थी जैसे हो मुंतहा के चहरे पर अफसुर्दगी देखना चाह रही हो लेकिन सदा की खुश मिजाज मुंतहा के चहरे पर खुबसूरत मुस्कुराहट थी जैसे देखकर शाइना को अपना वार खाली जाता लग रहा था अभी देखना हाशिर उसे कैसा जवाब देते थोड़ा सा जुपकर मुंतहा ने अशर को सरगोशी के अंदाज में कहा था क्यों शाइना मुझे क्यों पता होगा कि तुम्हें कौफी पसंद है या चाए हाशिर ने अबरु उचका कर जवाब दिया था यह तो तुम्हें पता होना चाहिए मेरा तुम्हारा कोई ऐसा तालुक नहीं कि मैं तुम्हारी पसंद नापसंद को याद रखो अगरचान खाना खाकर वहां से जा चुके थे अब सिर्फ टेबल पर हाशिर मुंतहा अशर और शाहिना मौझे थे इसलिए शाहिना की दुमान इतनी चल रही थी मुंतहा का अपनी तौका के एन मताबिक जवाब सुनका कहका फुटा था शाहिना का धुवा धुवा होता चहरा उसे हसने पर मजबूर कर गया हाशिर की नजर भी इस पर उठी थी मुंतहा की नजर बेसाफता हाशिर से मिली और इसकी आँखों में अजीब सा हसास देकर वो हैरान रही और इसका कहका थमा था दिल की हालत अजीब हुई थी आज हाशिर की नजरों में कोई गुसा कोई तनफू नहीं और यही चीज मुंतहा का दिल धरका गई थी एक्सक्यूज मी तेजी से कहती वो वहां से निकलती चली गई शाइना भी तनफन कर दी अपने और तुबा वेगम के कमरे के चानी बढ़ गई हाशिर भी सर जटक कर खाना खाने में मगन हो गया निकाह की रात आखिर आँ ही पहुची थी शेशे के सामने खड़ी वो साथ रंग लेंगा पहने अपना हुसन सवानने में मगन थी मारिया को महन्दी लगाने के बाद इसने अपने दोनों हाथों पर भर भर कर महन्दी लगाई थी आम दिलों में भी सजी सोरी रहने वाली मुंतहा सुल्तान आज तो सारी कसर पूरी करने वाली थी आँखों का डाग मेकप, गालों को गुलाबी किये, माथे पर बिलिया सजाए, वो बाल बनाने में मगन थी डाग डेट लिपस्टिक से होटों को रंग कर गोयस में अपना दो आतिशा हुसन दहका दिया था देखने वाले की एक नज़र ही इसके दिल को तबहा वरबात कर सकती थी तो हाशिर का गाल होना भी बनता था हाशिर आज मैं ऐसा सजूंगी कि आप ये मेरा रूप सरूप देखते रह जाएंगे महबत के अलफास खुद बखुद आपकी मुझे अदा होंगे आज की रात मेरे लिए बहुत अहमियत की हामिल है आज मुझे मेरा सुकून मिलेगा देमे से मुस्कराती और तख्यर में हाशिर को पुकार रही थी आज की रात इसने सोच लिया था वो हाशिर इससे सारे जवाबा प्ले कर रहेगी अपनी मुझे का जवाब आज इसमें जानना था ये फैसला इसके लिए कठिन तो बहुत था लेकिन नामुम्किन नहीं था हाशिर के जरा से खरीब आने पर ही इसकी धरकने बढ़ जाती थी इसकी तेकी नजरे भी इसकी इचान खुश कर देती थी तो आज की रात अकेला मिलने का सोचकर ही हातों से पसीना हूट रहा था हाशिर को अक्सर रात को छट पर जाने की आदत थी जब भी वो यहां आता था घंटों छट पर गुजारता था मुंतहा को यकीन था वो निकाह के बाद छट पर जरूर जाएगा इसलिए बिना हाशिर को आगा की वो आज इसके पीछे जाने वाली थी आज की रात का फैसला मुंतहा की आगे की जिन्दगी का एक अनोखा पहलो लिखने वाला था शानी एक तस्वीर सेंड कर रहा हूं इस लड़की के पीछे गुंडे लगवाने है और ध्यान रहे कि वो इसके साथ सिर्फ थोड़ी सी बत्तमीजी करके उसे डराए लेकिन हाथ बिलकुल भी नहीं लगाए वरना अन्जाम का जिम्मेदार तू खुद होगा इदायत के साथ इसने धंकी भी दी थी आफिस का अड्रेस तस्वीर सब तुझे सेंट कर रहा है और आज के आज ये काम हो शानी ने आगे से कुछ कहना चाहा था लेकिन हमदान ने उसे बोलने का मौका नहीं दिया था पैसे भी तुझे आज के आज मिलेंगे लेकिन ये काम मुझे आज के आज चाहिए हो समझ गया ना पांच बजे वो अपने ओफिस से निकल कर बस स्टॉप पर जाती है सारी तफसिर से आगा करके इसने फोन साइट पर फिंगा मजीद इसने कुछ सुनना गवारा नहीं किया था और खुद पीछे की जाने चुक कर बैट से देख लगाई डाइबा की कार पर हमला भी इसने करवाया था इससे मिलकर वो मजीद उसे धमकाने का रादा रखता था लेकिन गाज़ान की डैनिंग टेबल पर की गई बात इसके दिमाग में ऐसी बैट चुकी थी कि तीन दिन से वो सब कुछ बुलाए एक उलज़न में उंचा हुआ था कुछ भी करके इस निकाज़ान का ध्यान इस लड़की पर से हटाना था और एक ही सोथ इसके सर पर सवार थी कि उसे ऐसे कैसे इसके जहें से मिटाए बना देखे बिना चाने वो इस लड़की से अजीब सी हसद में मुब्तला हो चुका था शानी को तस्वीर सेंड करके वो कुछ परसुकून हुआ आगे का काम उसे आसान लग रहा था जवेरिया को अपनी जानी मतवज़े करने का इससे अच्छा तरीका उसे कोई भी नहीं लगा था आफिस से निकल कर वो बस स्टॉप पर आई थी शॉर्ट शट के साथ जीन्स पहने वो हिजाब लिए बस के इंतजार में खड़ी थी लेकिन मामूल से ज़्यादा रश होने की वज़े से बस पहले ही भड़ चुकी थी कुछ सोच कर वो एक जानी बैठी और अपनी रोट की अगली बस का इंतजार करने लगी जब कुछ अजीब औ गरीब हुडिये में मौजूद लड़के इसके गिर्द खड़ी हुए प्यान में ही उसे रुखना पड़ा दो लड़के इसके आगे आकर खड़े हुए थे कहा जा रही हूँ मेडम आओ हम छोड़ देते हैं कहीं ये नाज़ुक पाओ दर्द ना करने लग जाए एक ने आँख दबा कर उसे कहा था लेकिन जावेरिया सपाट चहरा लिये खड़ी डही लगता है मेडम तयार है चलने को ओए बाबू आई लेकर चलते है इस चीडिया को इस लड़के ने दूसरे लड़के को कहा जावेरिया ने हिम्मत करके कदम आगे बढ़ाएं इसके चहरे पर इस वक कोई डर कोई खौफ नहीं था लेकिन यगदमों चौंकी थी और दूसरी जानी रूट पर मौजूद सया स्विक में बैठे शक्स ने स्ट्रिंग पर गिर है तो मजीद देखने की हमदान में सकत नहीं थी डैमिट इस शानी का हर काम उल्टा है कहा भी था कि हाथ नहीं लगा लेकिन फिर भी तेजी से दर्वाजा कोड़कर बाहर आया और सड़क क्रॉस करके जवेरिया एक नजदिक आया था हाथ छोड़ो लड़की का हिम्मत कैस अबे छोड़ मेरा हाथ तेरी बेहन है क्या जो इतनी मिर्चे लग रही है तुझे बताता हूँ तुझे मैं क्या लगता हूँ मैं इसका एक पंच इसने सामने मौजूद लड़के के नाग पर मारा पंच लगते ही इसके नाग से खून का फवारा फुटा था एक और पंच इसने इसके गाल पर माना और उसे पीछे के जाने फेका वो तेज़े से समीन बोस हुआ पीछे मौजूद लड़के अपने सामने एक वेल ड्रेस आदमी को अपने दोस्त को मारता देखकर वहां से भागी थे रुको सालो बताता हूँ तुमें चहां कोई कमजोर लड़की देखी नहीं आ जाते हूँ अपनी कमेंगी लिखाने नीचे गिरा शक्स भी उटकर तेजी से वहां से भागा था तुम अपना ख्याल नहीं रख सकती पागल वागल हो गया अगर कुछ उटा कर देते तो क्या करती तुम तुम्हारे बॉस निक्या पिकेंड ड्रॉप की जाफ किया था चलो मेरे साथ इसका हाथ पकर कर वो इसको सुड़क के दूसरी जानी बलाया था और इसका हिस्तिकाग भरा अंदाज जवेडिया की दिल में एक नए जजबे को सर उठाने पर मजबूर कर रहा था गाड़ी का दर्वाजा खोल कर इसने उसे गाड़ी में केला और खुद दूसरी जानी बाया और तेजी से गाड़ी को आगे बढ़ा ले गया मजब कुछ बोड़े और ड्राइंग में मगन हुआ जैसे जवेडिया गाड़ी में मौजूद ही नहों शानी को इसने महद ड्राने को कहा था ताकि वो डर कर किसी को मदद को पुका रह लेकिन इसका सर्द सपार्ट अंदास मामला बिगड़ने की निशानदे ही कर रहा था इससे पहले कि वो लड़का अपनी हद पार करता वो ये सब देखकर खुद को रोक नहीं पाया और इंतहाई कदम उठा चुका था घर का एड्रेस बताओ घर के एड्रेस को सुनकर इसक सामने मतवज़ हुआ और जवेलिया सहमे से अंदास में गाड़ी में बैठी घर आने का इंतजार करने लगी लौन में दोनों जानी एक सफेद परदा डाल कर निकाह की तकरीब की तैयारी की गई थी फूलों से सजा लौन और जगे जगे रखे बेश कीमत आईने लौन की बढ़ा रहे थे बाएं जानी बैठे आफाक की नजरे बस लाउंज की जानी भी जमी थी सेया शेरवानी में मलबूस आफाक हलकी दाड़ी चहरे पस जाये सेया खुसा पहने नजर लग जाने की हद तक प्यारा लग रहा था दुला सहाब आ जाएगी आपकी दुलन बस सब पर कदामन थामे रखी अशर ने आफाक की बेताबी देखकर उसे छेड़ा था यार ये इनतिजार लंबा होता जा रहा है अब भी अगर ना आई तो मैंने खुद लेने जाऊंगा और भगार ले जाऊंगा आफाक मस्नुई संजूदगी से कहता अशर को हसा गया उफ मैं इनका भाई हूँ देखता हूँ कैसे जाओगे जालिम भाई जालिम भाई बन कर मार मार कर घर से निकालूंगा सफेश अलवार सूट के साथ ब्लेक वासकिट पामे खेड़ी पहने अशर वहां मौजूद सब के बिल पर सितम ढ़ा रहा था हाशिर एक जगे खड़ा शा स्टेच पर जाने का आफाग को देखकर वो अपना दिन खराब नहीं कर सकता था कल सुबह ही इसने यहां से निकलने का फैस्ता कर लिया था अरीबा से बारहा आफिस का उच चुका था दिल की बोजन हालत के पेशे नजर इसका यहां से जाना जरूरी था दिल था कि बस जर मारिया पर ठहर सी गई हाशिर की नजर भी एंटर्स की जानी उठी और पलक छपकना भूर गई क्या कोई इतना हसीन भी लग सकता है हाशिर को यकी नहीं आया था बालों को भारी जोड़ा बनाए बड़े बड़े एरिंग पहन कर माथे पर माथा पट्टी और सबसे खुब बदली थी लेकिन वो जल्द ही अपनी कैफियत पर काबू पा गया था और नजर का जाविया बदला था और आगे बढ़कर मारिया को दूसरी जानिब से आकर थामा एक जानिब हाशिर और एक जानिब मुन्धा मौजूद थी मुन्धा के चहरे पर जैसे रोनक बहाल हुई हाशिर के कदम से कदम मिलाती गोया वो अपनी खुशबखती पर रश्क कर रही थी सफेद पर्दे से दूसरी जानिब लाकर मारिया को स्टेज पर बिठाया गया डार्क बलू डीप गला मैकसी में मलवوس बालों को क्रैम्प करके पुष्ट पर बिखराए डार्क मेकप के श साथ बिठाया गया मैं आती हूं भाबी जी तब तक जरा भाई आपको अच्छे से देख लेंगे और जरा अच्छा सा फोटो शूट करवा ले मंतहा जरा सा जुक कर कहती मारिया का हाथ दबा कर बाहर की जानिब बढ़ी थी दोनों कुछ दूर लॉन में एक जानिब फोट हाथ में आउंगा तुम बस दर्वाजा खुला रखना मुंतहा ने मौका भी पराहम कर दिया है अब अगर तुमने अब कोई घदारी की तो तुम्हारी खेर नहीं आखिर मिधंकी आमेज अंदाज में कहकर हाथ पकर कर वो मारिया को दहला गया अपने हाथ को पुरहिदत हा कुछ गेस्ट के साथ मसरूफ हुआ था जब शाइना भी इसके पीछे आई हाशिर मैं कैसी लग रही हूं थोड़े से बाजू फैला कर इसने हाशिर से ताईच चाही एक नजर हाशिर ने इसकी जानिव देखा था अच्छी लग रही हो अंदाज में नागावारी थी शारी बाते करनी हैं शाइना तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा मैं क्या कह रहा हूं सरासा जुक कर इसने तंबिया की थी उसे इससे पहले शाइना वहां से जाती सामने का मज़र देखकर हाशिर के खून में जैसे शरारे डोड़ गए शाइना की नजर भी सामने उठी थी और इसके शैतानी चहरे पर चमक वासे हुई थी सामने मौजूद मुझा अशर के नहायत नज्दीक खड़ी नजाने क्या कह रही थी अशर ये मेरा येरिंग बालों में फस गया है उसे निकालो चल्दी वरना अगर मैं मारिया के पास ना गई तो यही आदम केगी मुझा येरिंग पर हाथ रखे अशर के करीब आई थी जो अकेला खड़ा शाइना को देखने में मगन था जो हाशिर के साथ खड़ी न जाने कौन से रास पुन्यास कर रही थी ओके भाबी जी मगर बडले में मुझे एक मुझे एक मुलाकाद शाइना से चाहिए मुकाबर ने फौराण अपना मुतालबा सामने रख़ा था पद्तमीज चल्दी करो आज रात वो इधर ही है मिल लेना हस्तेवे कहती इसने अपना कान आगे किया था अशर का हाथ बेसाखटा मुंता के कान की जानिब गया जरासा जूँकर इसने मुंता के बालों में फसा हीयरिंग सीधा किया मंतहु का मुस्कुराता चहरा दूर से हाशिर को नफरत में धकेर गया ये मनजर हाशिर का खूब खून खुला गया था इतनी बेहुद की कि उसे मुंतहा से उमीद नहीं थी उफ निकाल वे दो अशर क्या कर रहे हो मुस्कुराकर कहती इसने अशर के हाथ पर अपना हाथ रखा हाशर का जब्त बेसाखता तूटा था इससे पहले वह आगे बढ़ता शाइना इसका बाजू पकड़ कर उसे रुका था ओपका मौन हाशी है वो दोनों कजिन है क्या हो गया है जिस्ट चिल हाशी शाइना जैसे सारा मामला समच गई मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ कि इन दोनों का क्या रिष्टा है तुमसे जानने की ज़रुरत नहीं है बाजू से हाथ धटक कर वो आगाचान की जानिब बढ़ गया मुंता भी एरिंग सेट करवा कर मारिया और आफाक की जानिब आई थी जहां घर के सब बड़े जमा थे बस बस यही रोग दे आगे गाड़ी नहीं जाएगी जवेरिया ने मुं नीचे किये आहिस्ता से कहकर दरवाजा खोलने की कोशिश की लेकिन आटो लोग होने की वज़े से दरवाजा खोलना नामुम्किन था मदद तल नजरों से इसने हमदान की जानिब देखा हमदान भी इसी की जानिब मतवज़े था इसकी सिर्मई आँखों को देखकर वो नज़र जुका गई मिस जवेरिया एक बात कहूं अगर आप बुरा ना माने हमदान की नजर अब भी जावेरिया के चेहरे पर थी जावेरिया ने बेसाखता सामने देखा जी कहें तुम जितनी सीधी बनती हो ना जावेरिया इतनी तुम हो नहीं इसके अजीब औ गरीब बात पर जावेरिया ने जटके से सर उठाया इतनी मासुमियत आज के दोर में किसी लड़की में नहीं होती और अगर हो तो वो इतनी मासुम बनती नहीं जितने तुम शो आफ करती हो एक अजीब सी जुबन थी हमदान के लजे में जैसे वो समझने से खासिर थी जवरिया का रंग बेसाखता फीका फड़ा लेकिन वो मुझे कुछ नहीं बोल पाई आफिस में वेट करूँगा उमीद है जल गाओगी कहकर इसने लॉक ओपन किया इतना यकीन मत रखे मिस्टर कहीं तूट न जाए और मेरी मासुमियत पर आपको यकीन करने की जरूरत भी नहीं है इसकी आखरी बात पर इसके माथे के तेवरी चड़ी थी जरा सा जुक कर इसने हमदान को मुझ तोड जवाब दिया था लेट सी मीज जवेरिया मकाबिल ने फौरण जवाब दिया और अपने मखसूस स्टाइल में आँख मार कर गाड़ी भगा ले गया जवेरिया इसकी कही कही दुरुस्त बात पर हका बका रह गई मैम सिद्धी की कमपनी के ओनर मिलना चाहते हैं आपसे अलीना ने लाइबा की रूम में आकर उसे तिला दी थी आज वो तकरीबन एक हफ़ते के बाद सेहत बहाल होने पर आफिस आई थी लाइबा को शदी धहरत हुई थी कि गाजान सिद्धी की से मिलने कैसे आ सकता है बिठाओ इन्हें वेटिंग डूम में मैं बलाती हूँ इन्हें कुछ देर में लाइबा ने थोड़े हुआस बहाल करके कहा था वो इन्हें इंतदार करवाने का सोच चुकी थी वेटिंग डूम में बैठे गाजान को अलीना के इतला ने शदीद कौफ्त में मुब्तिला किया इससे पहले वो बाहर निकलता अंदर आते हमदान को देखकर चौंका वाट अ प्लेजर सर्प्राइस हमदान तुम यहां क्या कर रहे हो गाजान ने शिगुक्तगी से पूछ कर हमदान की जानिक देखा जहां आप वहां मैं भाई आगे बढ़कर वो गाजान के गले लगा चौंका तो वो भी था लेकिन इसने गाजान को जाहर नहीं होने दिया वो भी यहां लाइबा से मिलने के लिए आया था भाई मैं मिस लाइबा से मिलने आया था पिछले दिनों मसरूफियत के बाज मैंने नहीं आ पाया तो सोचा इजहारे अफसोस कर लो आँख दबा कर इसने गाजान को कहा था शरीर गाजान महस यही कह सका चले भाई मिल लेते हैं मिस लाइबा से कहीं देर न हो जाए गाजान की बाजू पकड़कर वो बाहर की जानी बढ़ा था रुको हमदान बच्चो जैसा भी है ना करो गाजान ने इससे हाथ छुलवा कर तंबिया की थी हर जगे घर जैसा भी है अच्छा नहीं होता ये किसी का ओफिस है और यहां हमें एज़ा पार्टनर ही रियक्ट करना चाहिए हमदान महिस मुस्कुरा कर रह गया ओके भाई अब चले कोड के बटन बन करके बालों को थोड़ा सा हाथ से सेट किये वो जेंटल मेन बनने की नाकाम कोशिश कर रहा था स्टूपिड मेन चलो आओ सर जटकर काजान ने उसे अपने साथ आने को कहा था हमदान चहरे पर मसनुई संजूद की तारी किये आफिस के जाने बढ़ा कमरे में बैठी वो आफाक के इंतिजार में थी इसने सक्ती से उसे मना किया था कि इसके आने से पहले चेंड नहीं करना उम्लियों को मसलती वाने वाले वक्त के लिए हिम्मत रमा कर रही थी फोटो शूट के दोरान आफाक की बेबाग हरकात इसने बहुत मुश्किल से बरदाश्ट की थी कभी हात मुकरना और कभी कमर से जकर कर मुकवा मारिया का जब्त आजमाता रहा था रोहासी हुई मारिया इसकी हरकात बरदाश्ट करने पर मजबूर थी तक्रीब के इक्तिताम पर इसने दोबारा इसके कानblick सरगोश्य से क्यस्किल से अंदाज में कहा था और मारिया सर से पाउं तक कापकर रह गई थी मुनतहा की साथ वो अपने कमरे में आई थी मुनतहा को इसने बारहा रुकने को कहा लेकिन वो भी उसे हर्जी जänder दिखा कर चा चुके थी और वो महज मुह बसोर कर रह गई कमरे पर दस्तक हुई और मारिया बेसागता अपनी जगे से उचली थी प्लोन की मखसूस खुश्बो कमरे में फैली थी कमरे में आफाग की मौजूद की महसूस करके मारिया की दिल की धरकन बढ़ी थी लेकिन वरुक मोडे बैट के किनारे पर बैठी रही भारी कदम उठाता वो मारिया के करीब आया सुना है कुछ लोगों का दिल की रफतार बढ़ गई है और धंकी का भी असर लिया गया है बैट से कुछ दूर खड़ी होकर इसने मारिया के आसाब पर सहर फूंका उंगलिया चटकाती हो बस खामुश रही क्या हुआ आज जुबान साथ नहीं दे रही जरा सा नजदी का है कान के करीब जुक कर सरगोशी की थी अपने इतने खरीब आफाग को देखकर मारिया की सांस हलक में अटकी थी हाथ पकर कर इसने एक जटके में मारिया को खड़ा किया मारिया एक चीक के साथ इसके सीने से टकराई थी इससे पहले वाफाक से दूर होती कमर के गिर्द दोरों हाथ बान कर इसने मारिया की कोशिश नाकाम की थी शेरवानी से उठती खुश्बू मारिया के हवास पर सवार हो रही थी इसके कुर्बत में पिगलती वो बेहाल हुई थी बाहर तारीफ नहीं कर पाया लेकिन यहां मेरा हक है कि तारीफ के चन्द अलफास अमली तोर पर अदा करो सरासा जुक कर इसने इसके माथे से अपना माथा टिकाया था मारिया ने इससे दूर होना चाहा लेकिन बाजू का कुफल इसको मौका नहीं दे पाया आफाग अद खुले लब से इसका नाम सरगोशी से निकला था हाई दिल खुर्बान चाहे माशूब के लबों से निकला नाम तो शहद से भी मीठा लगता है क्या ख्याल है इस मिठास को चक ना लिया जाए अपनी खुआश से इसने मारिया को दहला दिया था नहीं बेसाखता इसने लबों पर हाथ रखकर जैसे आफाग की कोशिश को नाकाम बनाना चाहा था आफाग कर कहका बेसाखता था कुछ नहीं कर रहा बस इस हाथ को इसका खुबसरत तफ़ा देना चाहता थूँ जिसने निकाह नामे पर साइन करके मुझे ये हक दिया है कि मैं इन हाथों को थाम सकू इनका इनाम दे सकू बाजू कमर से हटा कर आफाग ने मारिया का हाथ थाम कर लबों से लगाया था अंग्लियों पर इसके शेयों की चुबन और लबों को महसूस करके मारिया सरतापा कांपी थी सांसों की रफ़तार मदधम होकर तेज हुई थी शुक्रिया मेरी जिन्दगी में आने के लिए दोबारा हाथ पर लब रखकर इसने जैसे हाथ को मौतबर किया था दूसरी रिंग हमारे निकाह के खुशी में डायमेंड की एक नगवाली रिंग इसने मारिया के हाथ की जीनद बनाई थी दोबारा इसने हाथ लबों की जानी बढ़ाया था लेकिन मारिया ने कोशिश नाकाम बनाकर उसे खुद से दूर धाकेला था और लजाय से अंदाज में सोट चरे के संग भाग कर खुद को ड्रेक्सिंग रूम में बन किया था और लंबे-लंबे सांस लेती तनाफुस बहाल किया था आफाक इसकी की गई हरकत पर महस कहका लगा कर रह गया जा रहा हूँ बस कुछ दिन की दूरी है फिर देखना कैसे बचोगी मुझसे आवाज उंची कहकर वो कमरे से बाहर निकल गया सीडियों पर पहला कदम रखते ही इसका वजूत कामपा था लेकिन आखों को बन किया गहरा सांस लेकर वो उपर की जानी बड़ी एक एक कदम उठाती गया वो खुद से एहद कर रही थी कि आज सब सवालों के जवाब वो जान कर रहेगी आज गया अहम इम्तिहान था जिससे इसके आगे की जिंदगी का इनहिसार करती थी हाशिर को वो छट पर जाते हुए देख चुकी थी सबकी नजरों से बच्टी हुई वो आखिछ छट पर पहुँच चुकी थी सयाश अलवार सूट में मलबूस वो इसके जाने पुछ्ट किया खड़ा था इसके चोड़े कंधे देखकर मुन्तहा को गया तहफुज का हैसास हुआ था जैसे ये मजबूत पनाहें उसे तमाम सर्द वो गर्म से बचा लेंगी अपने पीछे वो मुन्तहा की मौजूद की महसूस कर चुका था लेकिन वो महिज बेखबर बन के खड़ा रहा इसकी हिम्मत पर उसे शदीद तैश तो आया था लेकिन वो आज़ खामुश रहना चाहता था आज इसकी पुरसरार खामुशी एक तुफान बर्पा करने वाली थी साथ रंगों में रंगी वो आँखों में महबत की दिये रोशन किये अपने महबूब के रूबर रूख खड़ी हुई आज हिम्मत जमा किये वो आखिर आ ही गई थी हाशिर एक नज़र डाल कर वो दोबारा सामने देखने लगा लेकिन कोई सवाल नहीं किया मुंतहा को इसके चुप रहने और एक नज़र डालने पर हैरत हुई जैसे से कोई फर्क नहीं पढ़ रहा कि वो यहां क्यों खड़ी है सामने न जाने ऐसा कौन सा मंज़र था जिसमें इस दुश्मन जान को ज्यादा दिल्चस्पी थी आज हिम्मत इज़त नफस, महबत, एतिमाद सब दाओ पर लगा कर वो इसके रूबरु आई थी लेकिन मकाबल का हमेशा से वही अंदास था आँखों की जोद यकदम बुजी थी क्या सारी उमर एक नज़र की प्यासी रहूंगी कभी तो मेरी जानी देखो दिल में सोचती वो हाशिर को देखे गई हाशिर देखे, मैं कैसी लग रही हूँ हिम्मत जमा करते हुए आज इसने इसे पुकारा था हाशिर को आज इसका रवया चौका रहा था लेकिन वो इसके मूँ से सुनना चाहता था कि आज वो यहां क्या जानने आई है हम्म, अच्छी लग रही ही हो एक सरसरी नजर इसके खुबसरत चहरे पर डाले वो दोबारा सामने देखने लगा बस, अच्छी इसकी बाज उपर अपना नर्म हाथ रखे वो माई उसे से बोली थी मकाबिल शक्स ने इसका हाथ ऐसे जटका जैसे करंट ने चूलिया हो हाथ नहीं लगाना मुझे अपने हाथ, नजरे अललफ्स कंट्रोल में रखोगी तो अच्छा रहेगा शरीफ लड़कियों का यह वतीरा नहीं होता कि अब तक तुम्हें समझ नहीं आई इसके लफ्स दिल पर वार कर रहे थे गोया वो इसके जानिब देखकर भी अंजान बन रहा था खुशी और गम की कैफियत एखर्टी हावी हुई थी हाशी मैं आपकी मनकुहा हूँ लेकिन आपका रवया हर मरतबा अजनवियत लिये होता है लहजे में ठकन सी थी मनकुहा हो बीवी नहीं बनी और बीवी मैं बनने भी नहीं दूँगा यह हग भी चल्द चीन लूँगा कोई आज हो सब फैसले करने वाला था नहीं हाशीर नहीं ऐसा नहीं पिलीज जान हलक को आई थी क्या कमी है मुझे में जो आप ऐसा कर रहे है हमेशा आपका रवया बर्दाश्ट करती आए हूँ मेरे भी जजबात है ऐसा साथ है हमेशा से मुझे दुटकारा गया है खुबसूरत हूँ, मुकमल हूँ, फिर पे आपका रवाया ही तक आमेज है, क्या मैं काबिल महबत नहीं हूँ, इलते जाए अंदाज में इसने हाशिज की जानी देखा महबत, खुबसूरती की मेराज नहीं होती मुन्ता सुल्तान, ये बेसाफ़ता जजबा है, कब हो जाया किसी को पता भी नहीं चले, जहन में बेसाफ़ता जवेरिया का सरापा गुमा था, और हुसने पर गुरूर ना करो, ये महस आने जाने वाली चीज है, क्या पता आज हो और कल ना हूँ, अजीब सर्द अंदाज में कहा था, लबजों को बहुत मुश्किल से मुझ से निकालने वाला शक्स आज बेताहशा बोला था, लेकिन नजर फिर भी इसके चेहरे पर नहीं डाली थी, दिल के कई टुकडों में बढ़ता हुआ महसूस हुआ, सांसों की लेकिन मुझे तुम में इतनी सी भी दिल्चस्पी नहीं है, अंगली और अंगोटे को जोड़कर इसने मुंताह को इसकी एहनियत बताई थी, तुम्हारा सजना सवलना, चलना फिरना, बोलना, हसना, सब का सब मिरे लिए बेकार शेय से बढ़कर कुछ नहीं है, अगर हम सा साल का बनामान पल भर में तूटा था, रोते हुए उस जमीन पर वेटी चली गई, जिस इज़ार की वो कब से मतलाशी थी, आज नफरत के रेपर में लिप्टा हुआ मिला था, गारी में बैठा हो लाहोर की जानी प्रवाद आवा था, बुजाहर तो सामने की जानी मतवज किन था कि वो ऐसी हरकत कभी नहीं करेगी, हवेली आने से पहले ही वो सोच चुका था, किसने मुंतहा से आर या पार होने का फैसला करना है, अपनी जिन्दगी वो एक नापसंदीदा शक्स के साथ नहीं गुजार सकता था, तलाग का फैसला वो पहले बहुत पहले कर चुक को जवाब देने के बाद इसके नजर मुंतहा पर उठी थी और दिलने एक मरतबा तो से टोका था, कि क्या वो इस लड़की को कभी छोड़ पाएका, मुंतहा सुल्तान महबत एक बेख्तियार जज़बा है, और मुझे महबत हो चुकी है, हाँ जानता हूँ मैं तुम्हारा की जिन्दगी को अजीर मोर पर ले आया था, कि कोई मंजिन, कोई रहा इसके सामने नहीं थी, हेलो मिस लाइबा, आफिस में दाकिल होते ही हमदान ने गरम जोशे से लाइबा की जानिब हाथ बढ़ाया था, जिसे लाइबा ने हलका सा थाम कर छोड़ा, गाजा ने एक ती इसरार मौत की वज़े और बहुत पहले से जानना चाता था, लेकिन कमपनी ठप होनी की वज़े से कोई सुराप नहीं मिल पाये था, और अब अचानक कमपनी का तेजी से उपर आना गाजान को हैलान कर गया था, उसे प्रोजेक्ट ना मिलने पर कोई हस्द नहीं हुई थी ना ही उसे अपनी हार का अफसोस था, माजी में इन दोनों कमपनी के बहुत अच्छे तालुकात थे, गाजान के बाबा बहुत हद तक लाइबा के फादिर के परीब रहे थे, लेकिन गाजान को कभी इनके फैमिली का इल नहीं था, और अचानक और का सामने आना, उसे चौ बताया मुझे, गाजान नहायत मर्धम लहजे में कहकर हमदान की जानी देखा, जैसे कह रहा हो के तुम भी जाहरे अफसोस कर लो, ओ, मिस लाइबा, तो अब कैसी है आप, कही जानी माले नुकसान तो नहीं हो आपको, लाइबा की भूरी आँखे हमदान की जानी उठी थी हमदान के चेहरे पर तमस्कराना मुस्कुराया देखकर इसका हलक तक कड़वा हो गया, जी सब ठीक है, कोई नुकसान नहीं हुआ, चबा चबा कर कहती, वो हमदान को महदूस कर गई थी, ये तो बहुत अच्छा है, जैस लाइबा के आपके जान बच चुकी है, वरना हमल किताब खा कर रह गई, गाजान को भी हमदान की बात नागवार गुजरी थी, इससे पहले गाजान कुछ बोलता हमदान ने मज़ीद सिलसले के नाम जोड़ा था, वैसे मिस लाइबा, हमला आवार का कुछ पता चला, कौन था, और आपसे क्या दुश्मन है, अबरुज का क पर इसने लाइबा से जवाब चाहा, फिल्हाल पता तो नहीं चला लेकिन जल्द जान जाओंगी, खुद अतिमादी से कहती हो, चेया से टेक लगा गई, वैल जब जान जाए, तो हमें जबर बताईएंगा, शायद हम आपके काम आ सके, आपके फादर से बहुत अच्छे तालुकात थे, इस लिहाब से हमारी मदद करना आपका फर्ज है, जाब अभी हमदान के जानित से आया था, या शौर, लाइबा दो लबसे जवाब दे कर खामोश हुई थी, वैल, मिस लाइबा, नेक्स प्रोजेक्ट इंशालला, आपकी कमपनी के साथ ही जलाज साब से ब चहरे पर मुस्कुरहाट तारी थी, मायरा का काफी देर से जवेरिया की जानिती देख रही थी, जिसे होश ही नहीं था कि कौन इसकी जानित मतवज्ज है, हमदान का हाथ पकरना, फिर उसे गारी में बिठाना, जवेरिया को अलग का एहसास दोचार कर गया, बालों की लट से खेलती हो बस इस कठोर शक्स के ख्यालों में मगन थी, आपी, आपी, मायरा की आवाज उसे काफी दूर से महसूस हुई, लेकिन इसने तवज्जे नहीं दी, मायरा ने आगे बढ़कर जवेरिया को जिंजोरा था, और वो अपने ख्यालों से चौंकी, क्या है, जब जजे की सकती का एसास फौरान हुआ, जल्दी से उठकर वो मायरा के बैट पर आई थी, जो कंबल में दुपक कर अपने रोने का शुगर जारी कर चुकी थी, उफ मायरा, क्या हो गया है, इतनी सी बात पर भी कोई रोता है, कंबल उठा कर वो मायरा के करीब बैठी थी, अब मैं सौरी करती हूँ, चलो जल्दी से मूठ ठीक करो, मुझे तुम ही कुछ बताना है, जवेया की बात सुनकर और जटके से उठी, क्या, क्या बताना है, जल्दी से बताओ, मायरा की नोटंकी देखकर इसने एक चपत इसके सर पर रसीद की, बहुत चालाग हो तुम, एक्टिंग करना कोई तुम से सिखे, कुछ खास नहीं बताना था, जवेयरी नोसे टालना चाहा, आपी, अब तुम मुझे बहलाओ मत, मैं कब से आपको ही देख रही थी, किसको सोच सोच कर मुस्कुरा रही थी, जरा मुझे भी तो बताओ, कौन मेरी आपी की लाइफ में आया है, जिसने उसे होश की दुनिया से खौबों की दुनिया में पहुँचा दिया, शरारती आँखों से इसने जवेयरी की जानिद देखा, बताओ भी अब, कौन है वो, मायरा ने मजीद पूछा था, हमदान नाम है इसका, जिस कमपनी में पहले जौब के ले गई थी, वही पर मिला था, मायरा वो बहुत प्यारा है, मायरा में बता नहीं सकती कि वो क्या बन गया है मेरे लिए, मुझे लगता है, मुझे इससे महबत हो गई है, दिल बस इसके ख्याल बुन रहा है, जानती हो, आज इसने मेरी जान बचा कर मेरा दिल ले लिया है, आज की सारी तफ्सिर भी इसने मायरा के गोशे गजार कर दी क्या अमीर भी है आपी मायरा ने अनोखा सवाल किया हाँ अमीर भी है और तुम क्यों पूछ रही हो माथी पर बल डाल कर इसने मायरा से पुछा तुम जानती हो मैंने क्यों पूछा है मायरा ने भी दूबदू जवाब दिया सुदर जाओ मायरा वर्ना वगरा कुछ नहीं कहो आपी वर्ना मैंने भी अनोखी धमकी देनी है कि सब भूल चाओगी बस याद रहेगा तो मामू का बेटा बेटे पर जोर दे कर इसने जवेरिया की बोलती बन की दफा हो जा तुम सारे मूट का हाल बिगार कर रख दिया अब से मैंने तुम्ही कुछ नहीं बदाना जाओ सो जाओ मैं भी सोती हूँ मज़िद कुछ बोले वगएर वो अपने बैट पर लेट कर आँखें मून गई लेकिन जहन की स्क्रीन पर हमदान का यह अक्स था सुबह का सुरज पूरी आबोताब से चमका था लेकिन रात का चान मुंताह की सारी चमक ले गया था फजर को कभी कजाना करने वाली आज ये गुनाह भी कर चुकी थी रात रोते रोते वो जमीन पर सो गई थी दिल पर इतना गहरा जख्म था कि कोई हैसास कोई दर्द बाकी भी नहीं रहा था याद था तो बस इतना कि उसे तमकर अपने लबजों का जहर इस पर फेंक कर जा चुका था और वो जहर इसके पुरे जिसम को नीलो नील किये इसके रगों में फैल चुका था रात पाओ पर किसी चीज के काटने से इसकी आँख खुली थी और खुद को छट पर मौजूद पा कर उसे सब याद आया था बिना पाओ की जानिब देखे बिना किसी तकलीफ को महसूस किये वो अपने कमरे में आई थी पाओ से बढ़कर तो दिन की तकलीफ थी जब पूरे वजूद को जकर चुकी थी एक एक चीज़ बैन करते दिल के संग उतारती वो बैट पर लेट कर नीन में धुत हो चुकी थी ना जाने कैसी नीन थी सुकून भरी नीन थी या फिर तकलीफ की नीन थी उसे कुछ समझ नहीं आई थी लेकिन नीन बरसो बाद उसे अच्छी नसीब हुई थी मुंतहा उची आवाज में पुकारती मारिया दर्वाजा खोले एक जटके में अंदर आई थी रात की आफाक की हरकत का बदला इसने मुंतहा से लेने का सोचा था जो इसकी जान अज़ाब में डालकर खुद ना जाने कहां गायब हो गई थी कमरे में आते ही मारिया हैरान रह गई बिना किसी कंबल की मुंतहा को बैट पर बेसुत फड़ा देखकर मारिया को किसी अन्हुनिक एहसास हुआ वो तेजी से इसकी जानी बढ़ी थी मुंतहा उठो बाजु पकड़ कर इसने मुंतहा को हिलाया था लेकिन इसकी बाजु छूते ही उसे ऐसा लगा जिसे आख को छूर बढ़ी हो बुखार में तपता जिसम सूजी आखों के पपोटे मारिया को खौफ में उपतला कर रही थी मुंतहा आखी खोलो क्या हुआ है तुम्हें 12 उसे जगाने के कोशिश की थी लेकिन मुंतहा आख नहीं खोल पाई मारिया तेज़ी से बाहर की जानी बढ़ी थी और डैनिंग हॉल में मौजूद जूबिय वेकम को बुलाने के लिए डैनिंग में आकर चिलाई थी जहां सब नाश्टे में मगन थे चच्ची मुंतहा आखी नहीं खोल रही बुखार में तप रही है और वो बेहोश हो गई है भीगे लजे में कहे कर इसने जूबिय वेकम का दिल दहला आया था सब का नाश्टे से हाथ रुका था आगजान की जान भी जैसे सीने में अटकी थी बटिया रानी को क्या हो गया जूबिय वेगम से पहले आगजान और अभी जान अंदर की जाने बढ़े थे जहां मुनतहा होश होवाज से बेगाना पड़ी थी बिटिया, मुंतहा, मेरा बच्चा, आँखे खोलो, क्या हुआ, मुंतहा मुंतहा को बैसुत देखकर जूबिया बेगम की चान हलक में अटकी थी आगाजान, मुंतहा, आँखे नहीं खोल रही, इसके वजूद को जिंजोरती हो रोती चिल्लाई थी कोई डॉक्टर को बिलाओ, मेरी बच्ची, आगाजान, वो आँख नहीं खोल रही, आगाजान, मेरी बच्ची जूबिया की दहाई सुनकर आफाग भी तेजी से अंदर आया, और आधी इस्तिफसार किया था, क्या हुआ है, अम्मी, बिटा, मुंतहा जूबिया बेगम महस दो लबजी जवाम देकर मुंतहा की चानि मुंतवज हुई, मुंतहा की बेचान वजूद को देखकर वो सारा मामला समझा था, तेजी से बाहर निकल कर, इसने डॉक्टर को कॉल की थी, और दो बार अंदर की चानि बढ़ा, पाव पर जहरीली चीज क काट कर इसके ज़ाद पर इहसान किया था और एक किसम का इसके दिल की तकलिफ का भरम रखा था, वना ना जाने क्या घजब हुचाता। बेहुशी में भी इसके मुंझे हाशिर का नाम निकला था, जैसे जूबिया बेगम के अलावा कोई भी नहीं सुन पाया था, जूबि की रौना के एकदम जैसे खत्म होकर रह गई सब बारी बारी मुंतहा का हाल पूछनी आ चुके थे महस दो लोग थे जिन्होंने ये जहमत करना गावारा नहीं की थी शायना का तो जैसे कुछ फराकी नहीं पड़ रहा था दोनों मा बेटी कमरे में गुसी मुंतहा की बीमारी को सोच रहा था हाशिर का इसने कई बार फोन ट्राय किया लेकिन नंबर आउट आफ रेंड था डैमिट भाई फोन उठाए मुंतहा की हालत सबको परिशान कर रही थी ना जाने एक रात में ऐसा क्या हुआ था जो इतनी बीमार हो चुकी थी और सबसे ज्यादा हैरत पाव पर जहरीली चीज के काटने पर हुई थी क्यों कमरे में कैसे दाखिल होगी और मंतहा को खबर भी ना हुई इन सब बातों के जवाब मंतहा के होश में आने के बाद ही मिलने थी हमदान मुझे उमीद नहीं थी कि तुम वहां कुछ ऐसा करोगे मुझे लग रहा था जैसे त हमदान को ऐसा समझते हैं हमदान ने जैसे गाजान को महिज टालना चाहा मजीद गाजान क lobby की घंटी ने गाजान की तबर्जें की कही धीटी थी कान से उंपार लगाय वो लाउंच में मौgenद सौफे पर बैठा हमदान उसे उपर जाने कर शारा करके उपर की जानी बढ़ और इस हद तक चला गया था कि इसके बारे में मालूमात एकटी कर रहा था खुशकवार मूद पल भर में नागवारियत में बजला था और अलब भेंचे तनी हुई रगो के संग उपर कमरे के जाने बढ़ गया मज़ीद सुनने की इसमें हिम्मत नहीं थी दिल में पका इरादा बांता कि काजान की शादी इस लड़की से कभी नहीं होने देगा भारी हुई आँखे इसने बहुत मुश्किल से खोली थी सर पर हाथ रखकर इसने जैसे तकलीफ को कम करना चाहा था अम्मी बेसाफता करहा कर इसने जूविया वेगम को पुकारा जूविया वेगम मुंतहा के करीब बैठी अभी कच्छी नीम में थी मुंतहा की करहा पर हर बढ़ा कर उठी क्या हुआ मेरा बच्चा बेताबाना अंदाज में मुंतहा की जाने मुड़ी थी अम्मी, नम्तहा से मजीद कुछ बोला नहीं गया, हलक में जैसे कांटे उगाये थे पानी, मूँ से चन अलफाज निकले, मजीद बोलने की हिम्मत बाप की नहीं रही थी जूबिया बेगम ने थोड़ा सा पानी उठा कर, पानी का गिलास मूँ से लगाया घूर घूर पानी हलक में उतारती, इसने खुश को गले को तर किया पानी पीकर ही इसकी हिम्मत जवाब दे गई थी धम से दोबारा पीछे गिरती, वह आँखे मून गई जैसे तकलीफ परदाश्ट से बाहर हो, पाउ से मुसलसब दर्द की टीसे उठ रही थी लेट कर इसके कुछ हवाज बहाल हुए थे, जहन में रात का वाक्या रोशन हुआ और आँखों से बहता पानी, कनपटी से बालों में जजब हुआ था बेटा, क्या ज़्यादा तकलीफ हो रही है, दवादू जूबिया वेगम ने बालों में हाथ फिर कर बेताबी से पुछा, नफी में सहल लाकर इसने महस दो लफ़ कहा अम्मी हाशिर, मुंता के मुसे दो लफ़ी बात सुनकर जूबिया वेगम को जैसे सारा मामला समझ में आ गया जिस अन्हुनी कडर था, वही हुआ, उठकर वो बेसाफता, जूबिया वेगम के सिने से लगी थी, और बे आवाज रोती वो जूबिया वेगम को जैसे बिना बोले भी, सारी बात समझा गई थी सबर मेरी बच्ची, सबर, मैं तुझसे कुछ नहीं पूछूंगी, कुछ भी नहीं लेकिन बस ये कहूंगी कि अल्ला पर छोड़ दे, सब इस जात से बढ़कर कोई जात नहीं तेरे नसीब कहें, तो तुझे मिले गम, मेरी बच्ची मगर अम्मी, मुंताह ने कुछ कहना चाहा, लेकिन जूबिया वेगम की अगली बात ने इसके जुबान पर जैसे कुफल डाल दिये, ना मेरी बच्ची, शिकवा नहीं करना इन्शाल्ला वो तरब सब ठीक करेगा, बस एक चीज़ थाम कर रखनी है, सबर का दामन जूबिया वेगम ने जैसे ठंड़क की एक फुवार मुंताह के विलगते दिल पर उडे ली, लेकिन जलते दिल को एक फुवार काफी नहीं थी, दिल को तो एक ऐसे सर्द समंदर की तल्ब थी, जो इसका पूर पूर बर्फ में बदल दे, लेकिन ये बर्फ शायद इसके क जल्द आया था, वही आज लेट हो चुकी थी, नो सर, वो अभी नहीं आई, सो मिस अरीबा, वो जब भी आए, इन्हें मेरे ओफिस में भेज दीजियेगा, यस सर, अरीबा महस, सर इला कर रह गई, जावेरिया को इसके कैबिन में बैठे, वो फौरण इसकी जानिब आई, तुम आ गई, जावेरिया आज काफी लेट हो गई हो, सर भी वापस आ चुके है, और तुम्हारा पूछ रहे थे, वो जो अभी आकर बैठी थी, अरीबा की बात सुनकर घबराई थी, क्या, सर भी वापस आ गए, वो भी इतनी जल्दी, ऐसा कैसे मुम्किन हो सकता है, आख गहरा सांस लिए, इसने खुद को अंदर जाने के लिए तयार किया, धीमे से नौप करके इसने अंदर आने की इजाज़त चाही, फौरन से उसे इजाज़त मिल गई, आए मिस जवेरिया, अंदर आते ही उसे हाशिर ने बैठने का कहा, फाइल्स इसने हाशिर की जानी बढ बढ़ाया, मिस जवेरिया, आपको ऑफिस का माहूल कैसा लग रहा है, कोई शिकायत या, फिर कोई कमी है तो बताईए, हाशिर की सवाल ने जवेरिया को चौंका दिया, ये सवाल कोई भी बहुस अपने एंपलोई से कभी नहीं करता, लेकिन हाशिर का सवाल पूछना उसे दिल को जैसे डपटा था, और फायस के जानिब तवज्य की थी, शानी, मसला गंबीर होता जा रहा है, भाई इस लड़की का पिछा नहीं छोड़ रहे, मुझे कुछ न कुछ करना होगा, वन्ना वो लड़की मेरी भाबी बन कर आ जाएगी, और मैं कुछ भी नहीं कर जाग लगा लेता, यार तु परेशान मत हो, कुछ न कुछ करते हैं, दूसरी जानी मौजूर्ट शानी ने कुछ हिम्मत बनाई थी, यार कैसे परेशान नहीं, ये कोई छोटा मसला नहीं है, मेरी जिंदगी का एहम मसला ही ये, और तु कहता है कि मैं आराम से बैठ जाओं नजर बस चट पर टिकाए, वो हाशिर के अलवाजों की संगीनी महसूस कर रही थी, पुरा दिन गुजर चुका था, लेकिन दर्द था कि कम होने का नाम नहीं ले रहा था, दिल वक्फे वक्फे से कुला रहा था, पुरा दिन वो बस आँके मुंदे, दुनिया से नजर च जल हो जाती है, दर्वाजे पर होती दस्तक पर वो होश की दुनिया में लोटी थी, और आने वाले को इजाज़त दी, मैं आज जाओ मुंदाहा, थोड़ा सा दर्वाजा खोल कर अशर ने गरदन अंदर की चानिब किये, शरारत आमेस नजरों से मुंदाहा से अंदर आने क इजादत चाही, फिकी सी मुसकान के संग इसने अशर को अंदर बुलाया, फाइनली, नीन की देवी जाग गई, वरना लग रहा था कि ना उतने का लंबा इरादा कर लिया है, गहरा सांस कीच कर इसने मुंदाहा को छेड़ा, बैट जाओ, ओके, बैट जाता हूँ, लेकिन आपकी बीमारी के वज़े से परिशान थे, और इस चक्कर में मैं शाइना से अकेले में बात नहीं हो पाई, ना मैं उसे परपोस कर पाया, तिएड़ा मू बनाए, इसने मुंदाहा को मुस्कुराने पर मजबूर किया, उफ अशर, मैं तो डर गई थी, ना जाने क्या हो ग और मेरे और शाइना के लिए सर्प्राइस प्लान करें, आप चानती हैं कि मैं आपकी बगएर कुछ नहीं करूंगा, इसलिए कल ये इस्पेशल काम हो जाए, धंकी आमेस लचे में कहकर इसने मुंदाहा का मान बढ़ाया, फुपु को तुम रोक लो, सर्प्राइस प्लान क करना मेरा काम है, अपने दिल की हालत को कफन में लपेट कर इसने अशर की खुशी के लिए सुर्क दुलहनी रंग चेहरे पर सजाया था, जिन्दगी से भरपूर, मुंदाह सुल्तान को अपने से ज्यादा हमेशा दूसरों की खुशी का खयार रहता था, और आज भी ऐसा ह हुआ था, अशर की खुशी को वो अपनी वज़े से खराब नहीं कर सकती थी, हिम्मत मुश्तमा करके इसने कल की स्पेशल तयारी करनी थी, और अशर को एहम सर्प्राइस देना था, कल का दिन शायद अशर के साथ-साथ मुंदाह के लिए भी यादगार बनने वाला था, ज आखों में ये मनजर देखकर जलन महसूस हुई, हमदान किसी लड़की के साथ हाथ में हाथ डाले, गारी के साथ टेक लगाए, बातों में वगन था, मुठियां भेजकर इसने जैसे अपनी अंदर की जलन को जब्त करना चाहा, लेकिन सामने का मनजर इसका बस बीपी हाई क कर रहा था, दिल चाह रहा था कि बस किसी तरह वह इस लड़की का हाथ हमदान के हाथ से छुड़वा ले, और इस लड़के के बाल नोच दे, लेकिन ऐसा करके वो कोई तमाशा भी नहीं कर सकती थी, जलती कुरती वो बस में सवार हो गए, दूसरी जानी मौजूद हमदान आदमी अप मुझे आग जैसे लफस निकाल रहा था, मुकाबिल लड़की उल्टे सीधे मुझे बनाती वहां से निकलती चली गई, इसके जाते ही हमदान भी अपनी गारी जन्स से भगा ले गया, शफाफ चहरे के साथ उधीमें कदम उठाती, लाउंच में आई थी, जहा उपर आजाती बेटा, तायमी की फिकर से भरपूर आवास से इसके चहरे पर मुस्कुराण चंकी, नफी मैं सहरिनाती, इसने तसली देना चाहा, लेकिन तायमी की डाड़ने मौका नहीं दिया था, आज ये चहरा इतना सादा क्यों है, लिपिस्टिक क्यों नहीं लगाई और ये क्या, दो दिन में चहरी की हालत कर ली है, मारिया को समझाते समझाते लगता है, तुम खुद भूल बैठी हो, ना खाने की फिकर है, ना चहरे की फिकर है, तायमी मैं ठीक हूँ, और लिपिस्टिक बस तबियत बेजारी के वज़े से नहीं लगाई, मुन्तहा का फि अगजान की जानित देखा, जो मीठी नजरों से मुन्तहा की जानी भी मतवज़े थे, कैसा है मेरा बच्चा, धीमें कदम उठाकर और इसके साथ आकर बैठे थे, सर पर हाथ फेल कर बेसाखता, अपनी नर्म शफकत भरी बाहों में कैद किया, जी बहतर हूँ, बस ये बेटा, हमने एक एहम फैसला किया है, आगजान ने बात का आगास किया, और मुन्तहा की जैसे जान हलक में आई थी, अच्छी तरह जानती थी किया बात करने वाली हैं आगजान, दिल की हालत जो समली थी, वो दोबरा बिखरने वाली थी, जब्त के साथ इसने महज जी कहा, इसका सराजबात महिलते देखकर आगजान ने बात का आगास किया, हमने आपकी और हाशिर की रुकसती का सोचा है, आपको कोई एतिरास तो नहीं है, दिल तो चीख चीख कर एतिरास कर रहा था, लेकिन दिल की इसने अब बिलकुल भी नहीं सुनी थी, दिल की हला दिल में इसने सराजबात महिलाया था, आगजान के चहरे पर बेसाखता मुस्कुराट चमकी थी, और आगे बढ़कर बेसाखता मुन्तहा के माथे पर शपकत भड़ा लम्स अता किया था, आखे बन करके जैसे इसने आसों को बाहर निकलने से रोका, दूर खड़ी जूबिया बेग जैसे हवा में मौलिक होकर रह गए थे, कमरे में आते ही वो ठके कदमों से जमीन पर ढेग गई थी, आगजान आपने तो ये खुशी भरा फैसला कर दिया, लेकिन एक बात इस सितमगर से भी पूछ लेते कि वो क्या चाता है, मैं कैसे वो राज बताऊं कि आपका पोता मु चाहूं, अगर हाशिर का हाथ थामूंगी तो बतले में दुदकार मिलेगी, और मेरी ये बरबादी सब की जिन्दगी बदल कर रख देगी, और अगर खुद कोई फैसला करना चाहूं, तो भी, मेरे एक फैसले के साथ दो दो जिन्दगिया चुट चुट चुकी है, अपन सहते सहते जान दी चली जाएं, दोनों हातों से आँके रगड़ कर वो आज के सर्प्राइस के लिए खुद को तयार करने वाली थी, लौन की पिछली जानी ठकन जदा वजूद के संग वो टेबल सजाने में मगन थी, मारिया बलून्स को साइड पर मौजूद टेबल पर ल थी, तब यह तो ठीक हो ही जाएगी मारिया, लेकिन यह मौक का दोबाना नहीं आएगा, मैं अपने देवार जैसे भाई की खुशी खराब नहीं कर सकती, वो उसे किसी रेस्टरेंट में भी ले के जा सकता था, किसी भी शक्स से यह डेकोरेशन भी करवा सकता था, लेकिन इसने ये इज़त मान मुझे दिया, कि मैं इसके लिए कुछ खास करूँ, तो मैं कैसे उसे इंकार कर देती, और अगर मैं बिस्तरे मर्ग पर होती न, तब भी उसे जवाब नहीं देती, क्योंकि ये मेरी सर्शत में नहीं, कि मैं किसी को मूँ तोर जवाब दूँ, मारिया इसके तफसिली जवाब पर कुछ कहे भी ना सकी, दूर खड़ी शाइना ये मनजर नहायत तनफूर से देख रही थी, अशर की बोलती नजरों को वो बहुत पहले मैसूस कर चुकी थी, लेकिन इसका हमेशा से ही हाशिर की जानित धुका रहा था, अशर की प्रसनलिटी, हा अंतहा की पीछे खड़ा हुआ था, कुछ सोच का शाइना का शैतानी जहन मुस्कुराया था, मुबायल निकाल कर इसने दो-चार पिक्स ली थी, मुबायल अभी वो पॉकिट में रखने ही वाली थी, जब इसकी आँके हैरत से फट गई, ओ, माई गॉड, क्या मनजर है, मै पिले वो गिलती अशर ने दोना हाथों से थामा था, और शाइना ने ये मनजर मुबायल में कैद किया, तस्वीर का अंदाजा ऐसा था, कि जैसे मुन्तहा, खुद इसकी बाहों में है, मुन्तहा सुल्तान, बहुत मनाली तुमने खुशी, तुम्हारी खुशी तबाहो वर बाद ना कर दी, तो मेरा नाम भी शाइना नहीं, जहर भरे अंदाज में कहती है, वो वहां से वाक आउट कर गए, उपस, ना जाने कैसे चक्कर आ गया, सर पर हाथ रखकर वो अशर से दूर हुई थी, मुन्तहा चले आप रोम में, मुझे नहीं ये सर्प्राइस वगेरा क कब आए, मुन्तहा ने लाटारी से कहकर मारिया की जानिब देखा था, लेकिन वो भी अशर की बात से मुत्विक थी, इस सर्प्राइस से ज्यादा आपकी सहत जरूरी है, और मैं भी कितना बुरा हूँ, बीना आपका ख्याल किये, मैंने आपको इतनी बड़ी जिम्मेदार ही दे दी, आप रेस्ट करें, मैं खुद ही कुछ प्लाइन कर लूँगा, और अगर आगजान को कुछ पता चल गया तो शामत पकी है, इसलिए ओ प्लाइन छोड़ते हैं कुछ और सोचते हैं, महस इसकी तवज्जे हटाने के लिए अशर ने प्लाइन कैंसल किया था, मुन बेगम चक्रा कर रह गई, गुस्से से चिला कर उन्होंने हाथ छुड़वाना चाहा था, मौम मैं बहुत बहुत खुश हूँ, पता नहीं, बता नहीं सकती मैं आपको, कितनी खुश हूँ, बाजु सकती से तुबा बेगम की गिर्द लपेट कर शाइना ने मजीद चान हि जल्दी से बताओ क्या हुआ है, एक जटके से इसने शाइना को खुच से दूर किया, उफ ममी, ये देखो, मैं तो खुद ऐसी सिच्वेशन की रियेट करना चाह रही थी, लेकिन देखो, मेरे बिना कुछ किये, सब हो गया, उफ ममी, ये देखो, इसने मुबाइल पर जरत नहीं है, कैसे अशर की बाहों में सिम्टी खड़ी है, जरा भी लिहाज शर्म बाकी नहीं रही, उफ ममी, ये काम आपका नहीं है, ये काम हाशिर अच्छे से करेगा, आप अपनी जुबान को इतनी जहमत मत दे, बस आप सबर करे, कल मुनतहा की जिंदगी बदलने वा तस्विरे से लेक करके इसने हाशिर के नंबर पर सेंड की थी, हाई शाइना, ये क्या कर दिया, अपने नंबर से क्यों भेज दी, हाशिर को वो तो कभी यकी नहीं करेगा, उट्टा तुम पर इल्जाम लगाएगा, और सारा इल्जाम तुम्हारे सर आएगा, सुबा अमी, आप बीना बहुत सादा है, मेरे मूपर क्या बेवकूफ लिखा है, जो मैं ये काम करूँगी, याद है, न्यू सिमली थी, और वो नंबर बिलकुल भी यूज नहीं किया, तो आज इस मुबारक मौके पर इसका इस्तिमाल कर लिया, और देखे, डबल टिक भी हो गई अब हाशिर का कहर तूटेगा मुंतहा पर, और यहां मेरे जलते दिल को सुकून मिलेगा, इतनी भयानक प्लानिंग करते हुए, शायद वो इस रब को भूल बैठी थी, जो इन सबसे बड़ा प्लानर था, कॉफी का मक पकड़े वो बैट पर बैठा, लेप्टॉप पर एक शराल दोड़ते हुए महसूस हुए, तस्वीर को इसने कौर से देखा था, अशर की बाहों में सिम्टी सी खड़ी, वो मुंतहा ही थी, और पीछे का मनज़र भी कुछ-कुछ वाज़े था, लाइट्स के साथ ही कुछ फूल भी नजर आय रहे थे, जैसे मुंतहा किसी खास की, लाना थे तुम पर, टूब मरो तुम मुंतहा, कुछ तो ख्याल किया हता, मुझे आवाज में चिला कर जैसे इसने मुंतहा को ये सब कहा, लेकिन ये आवाजे महस दीवारे ही सुन पाई थी, मैं जो अपने किया पर पश्टा रहा था, कि तुम से माफी मांग लूँग लेकिन मुंतहा, तुम माफी के नहीं, दूदकारने के काबिल हो, बहुत हो गया, अब और बरदाश्ट नहीं करूंगा, फॉरान से पहले लाउंज में मौझूद फोन से इसने अपने वकिल को तरलाग के पेपर तयार करने को कहा था, वक्त जाय करके वो इस नासूर को लता ही जा रहा था, कार्ट पर मौझूद पते के मताबिक वो आखिर हमदान से मिलने आ ही गई थी, गुलाबी हिजाब के साथ सफेज शलवार सूर पहन कर वो इस जगे मौझूद थी, फिरिया चड़ती वो तेजी से धरकते दिल के साथ उपर आई थी, ये एक छोटी सी विल्डिंग थी, जो काफी विराने पर मौझूद थी, अंदर मौझूद हमदान सिद्धी के नाम का बोर्ट देखकर वो रूम में दाखिल हुई, मैं जानता था, तुम मेरे पास जरूर आओगी, तब ही तो मेरा कार्ट तुम्हारे बैग में पहुंचा था, मेरी छटी ह इस हमेशा मुझे सही राय देती है, और देखो, आज तुम यहां मौझूद हो, इस दिन सड़क पर भी मैंने बिल्कुल ठीक कहा था, कमरे में दाखिल होती ही, उसे हमदान की आवास सुनाई दी थी, लेकिन लूम में मलगर्जा अंदेरा होने की वज़े से, वो हमदान को हख खुशक कर देगी, डवेरिया को इसकी उलजी बाते किसी तूफान का अंदेशा दे रही थी, पानी का गिलास पकर्ल लुट Nós जवेरिया, दوبारा इसने पानी का कहा, डवेरिया को शक हुआ था, कि इसने जरूर पानी में कुछ मिलाया है, मैं ये पानी नहीं, इससे पह हर बात को दुरूस्त अंदाजा लगाना हैरान कुल लगा तुम क्या चाहते हो मुझसे जवेरिया ने बेचारगी से कहते हुए गिलास पर गिरफ्ट मजबूत की चाहता तो बहुत कुछ हूँ अगर तुम मान जाओ तो देखो मैं आना नहीं चाहती थी लेकिन मजबूरी इ मासी मेले दिल को पुर्सकून कर देती है मैं मड़ूर हो चुकी हूँ हमदान खुदा का वास्ता है मुझे अपना लो मैं मर जाओंगी हमदान तुम मुझे पागल कर रहे हो दिल की हालत से मड़ूर होती वो सब बोलती चली गई चानती नहीं थी कि खुद के लिए कितनी बड़ी मुसीबत खड़ी कर रही है यगदम हमदान का कहका फिजा में गुनजा था जवेलिया उफ क्या क्या कह रही हो मुझे नहीं पता था कि मेरी चछटी हिस मुझे इतना दुरूस इशारा देगी उफ जवेरिया मुझे हसी आ रही है बेहुदगी से मुस्कुराता वो जवेरिया की आँखों में आंसु लाने की वज़े बन गया इसकी हसी से जवेरिया ने खुद को मलामत किया था कि क्यूँ वो सब बोल गई अपनी नादानी पर शदीद शर्मिंदगी महसूस हुई थी भूल गई थी कि आउरत का पहले इजहार करना औरत के किरदार को हलका कर देता है जवेरिया काउट से उटकर बैक थामे आंसु साफ करती दर्वाजे की तरफ बड़ी थी जब पीछे से हमदान की आवास सुनाई दी इसके कदम बेसाक्ता थमे थे महबबत करती हो ना मुझसे तो मेरी बात भी मानोगी महबबत तो नाम ही कुर्बानी का है तो क्या तुम मेरे रिये कुर्बानी दोगी हमदान का रहजा और अलफाद जवेरिया को चौका गए लेकिन वो मुडी नहीं थी इसके सवाल की मुंतजर थी जो इस पर ना जाने क्या कहर धाने वाला था मेरे भाई से शादी करोगी मुकाबिल का सवाल वाकि जवेरिया का हलक खुशक कर गया अपने कदम पर खड़ा रहना उसे मुश्किल लग रहा था उसे उमीद नहीं थी कि हमदान ऐसा भी कुछ कहेगा हमदान ने ठीक ही कहा था इसकी धहमा का खैस बात से उसे पानी पीवने पर मजबूर कर देगी क्या हुआ जवेरिया जवाब नहीं दिया तुमने हमदान इसकी पीछे आकर खड़े हुआ हमदान को अपने करीब महसूस करके वे अफलक कापी ये क्या कह रहे हो आँखे मीच कर सकती से कहती हो मुडी वही जो तुमने सुना हमदान ने करीब जुकर गंभीर लेटर में कहा और आँख का कोना दबाया जवेरिया इसके अंदास पर हैरस जदा रह गई मुझे तुमसे इस घटिया पन की उमीद नहीं थी हमदान सिद्धी की एकदम जवेरिया का हाथ उठा था लेकिन हमदान उसे बीच में ही रोक चुका था ना ये गलती मत करना वरना मेरा वो रूप देखोगी के मौत मांगने पर मजबूर हो जाओगी सुर्क आँखो के संग लव्ज चबा चबा कर कहता इसने जवेरिया को हवास बाखता किया घटिया मैं नहीं तुम हो तुम्हारा यहां आना ही तुम्हारे किरदार को जाहर करता है को साफ करके वो गायब दिवांगी से बाहर के जानी मिकलती चली गई सड़क पर आते ही उसको कुछ होश नहीं था आँखों के गिर्द गहरा अंधेरा आया और सामने मौजूद काड़ी को वो देख नहीं पाई काड़ी से टक्रा कर इसकी आँखे बन होती चली गई आ गई गुल खिला कर मन्हूस मारी तुझे जरा शरम नहीं आई अरे मुझे बताया होता मैं तेरी शादी करवा देती लेकिन तुझे जरा गैरत नहीं आई ये गुल खिलाते हुए बता कौन है ये और कहां से आ रही है आगे बढ़कर जरा विगम ने एक थपड जवेरिया की मुँपर मारा था घर में दाखिल होती जरा विगम के साथ अपनी सोतेले मामो और इसके बेटे को देखकर वो हैरान हुई थी महले की चन अफराद भी घर में मौजूद थे हाशिर जवेरिया को सहारा दिये इस कच्चे से घर में दाखिल हुआ था एक बड़ी और भध्दी सी औरत की जुबान के जोहर सुनकर हैरान हुआ था कौन है ये बता मुझे वरना अभी के अभी जान दे लूगी क्या रिष्टा है इससे तेरा अमी मेरे बात सुने ऐसा कुछ नहीं है ये मेरे बास है और ये बस मुझे छोडने आए है चुपकर जा इतनी रात को कौन सा बास छोडने आता है बता मुझे बवखूफ समझती है मुझे ए लड़के बता क्या किया इसके साथ और इसकी इहारत कैसे हुई इससे पहले मज़िद कुछ बोलती महले के एक मौझे शक्स की आवाज ने जारा वेगम की जुबान बंद की थी जारा खातून अब तुम्हारी इस महले में कोई जगे नहीं तुम्हारी बेटी इतनी रात को एक गयर मर्द के साथ नजाने क्या क्या करके आई है हमारी बच्चियां जब ऐसा कोई काम देखेगी तो इन पर नजाने क्या असर पड़ेगा या तो यहां से निगलो या फिर अपनी बेटी को यहां से बाहा निकालो हम मजीद गंद बरदाश नहीं कर सकते देखे आप गलत समझ रहें ऐसा कुछ नहीं है इनका एक्सिडन हो गया था मैं इने हॉस्पिटल से घर लाया हूँ रास्ते में ट्रैफिक की वज़े से देर हो गई हमें कुछ नहीं सुनना इस लड़की को यहां से ले कर जाओ लकिन इससे पहले तुम्हें इससे निकाह करना होगा इसी शक्स ने मजीद धमाका हाशिर के सर पर किया था मैं कैसे कर सकता हूँ और या आप क्या बगवास कर रहे हैं इसका महस एक्सिडन हुआ था और मैं इने घर लाया आप लोग मेरी बात समझने की कोशिश करें हाशिर को मामला विगरता देखकर नजर आ रहा था लेकिन नेकी उसे गले पड़ती नजर आ रही थी महले वालों की तीकी नजर इसी पर थी जारा बेगम ने एक और थपड जविरियों के मूँ पर मारा था अमी मेरी बात तो सुने जविरियों ने मज़ीद कुछ कहना चाहा लेकिन जारा बेगम ने इसे मौका नहीं दिया तुने मुझे कहीं मूँ दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा ये सब तेरी वज़े से हुआ है जा दफा हो जा मेरे घर से तेरे लिए इस घर में कोई जगे नहीं जारा बेगम मुगलिजाद बग्ती उसे धक्के पर धक्के दे रही थी इससे पहले हाशिम में देफमी की सकत नहीं थी उंची आवाज में चिला कर इसने जैसे वहाँ सब लोगों को साकित किया था मैं निकाह करने के लिए तयान हूँ अब उसे कोई भी हाथ नहीं लगाएगा अभी क्या भी निकाह खवा को बुलाया जाए मैं इसी वक्त ये निकाह करूँगा जवेरिया पर भी जैसे सकता तारी हुआ था इस फैसले की उसे इतनी जल्दी उमीद नहीं थी जुबान जैसे तालू से चिपकी थी हाथ पकड़कर जारा बेगम उसे कमरे में खसिर्टी हुए ले गई कुछ देर बाद महले वालों की बद्दौाओं के संग एजाब औ कुबूल की रस्म अदा हुई थी भारी होते सड़के संग इसने बस साइन किये थे इस वक्त कोई ख्याल कोई एहसास इसके दिल में नहीं था पल भर में जिन्दगी कैसे बदलती है हाशिर को इस बाद का अंदाजा अब हुआ था मुंतहा की तस्वीरे देखकर राज की रीन उड़ चुकी थी राज देर तक जागने की वज़े से इसकी आंग भी लेट खुली थी फ्रेश होकर लोयर के पास जाने का फैसला कर चुका था आज हर हाल में इसने ये फैसला करना था मुंतहा को मजीद अपनी जिन्दगी में बरदाश नहीं कर सकता था अरिबा से मामलार डिसकस करता वो अपनी गाड़ी के चानिब आया लोयर से पेपर लेकर वो हवेली के सफर पर रवाना हुआ था मुंतहा मुझे समझ नहीं आ रहा मैं तुम्हारे लिए क्या करो इस हद तक घटिया होगी मैंने सोचा नहीं था स्ट्रिंग पर गिरफ्त मजबूत किये वो इन तस्वीरों को सोच रहा था अचानक गाड़ी जटका खा कर रुकी थी जितनी जल्दी वो वहां पहुँचना चाह रहा था इतनी ही देर हो रही थी डैमिट ये कैसे हो गया उसे अभी खराब होना था स्ट्रिंग पर जोर से हाथ मार कर इसने गुस्सा कम करना चाहा दर्वाजा खोल कर वो बाहर आया और मैकनिक को फोन करके इसके इंतिजार में वो दोबारा गारी में बैठा दो घंटे गुज़र चुके थे लेकिन मैकनिक का कुछ पता नहीं था गारी को वो कई मरतबा स्टार्ट कर चुका था लेकिन गारी ने भी जैसे आज जिद लगा ली थी कुछ दिर बार मेकनिक के आने के बाद कारी को स्टार्ट किये वो दोबारा सफर पर रवाना हुआ था हवेली की जानिव जाते रोड पर वो मुड़ा ही था के सामने मौजूद लड़की एकदम कारी के आगे आई थी हौन की आवास सुनकर भी इसने शायत कोई तवज़े नहीं दी थी गारी को बमश्कुल ब्रेक लगा इसने बड़े हाथसे को होने से रोका था माथे पर बल डाले उगारी से बाहर निकला ही था के सामने मौजूद जवेरिया को देखकर इसकी कदम थमे थे माथे पर हलकी सी चोट थी लेकिन लग रहा था सदमे की वज़े से बेहोश हो गई थी इसको यहां देखकर हैरान हुआ था जवेरिया को तो इस वक्त आफिस में होना चाहिए था इसकी यहां मौजूद की हाशिर को उलजा रही थी लेकिन इस वक्त उसे यहां से ले जाना ज़रूरी था बाहों में उठाए वो हॉस्पिटर की जानी बढ़ा शाम के साएं गहरे हो चुके थे लेकिन जवेरिया को होश नहीं आया एक तरफ मुंतहा और एक तरफ जवेरिया उलट चुका था आज वहां जाना मुम्किन नहीं हो सका लेकिन इसने सोच लिया था कि कल हर हाल में हवेली जाएगा सुने आपकी पेशन को होश आ चुका है और वो आपको बिला रही है नर्स की आवाज ने उसे होश की दुनिया में पटका सर अजवेरिया बेहाल सी लेटी थी सर मुझे मेरे घर छोड़ दे और प्लीस मुझसे कोई सवाल मत कीजिएगा जवेरिया की दो टोग बातने उसे सवाल करने से रोका और वो बाहर की जानिब बढ़ गया जवेरिया भी अपना हैंड बैक थामे दुखते सर के साथ इसके साथ रवाना हुई थी घर पहुँचकर जवेरिया ने उसको रोकना चाहा था कि वंदर ना आए लेकिन यगदम उसे चक्कर आया था हाशिर ने आगे बढ़ कर इसका हाथ थामा रोकुद दूसरे रूम में बन हुआ सर पर हाथ फेर कर जैसे वो अपना गुस्सा कम करना चाह रहा था मुन्ताह सुल्तान की आसानी में शायद एक दिन का इजाफा हो चुका था लेकिन हाशिर हमदानी ने जैसे इसकी आसानी कम ना करने की ठान रखी थी कुछ सोच कर इसने लॉयर का नंबर डाइल किया इबाद साहब क्या आप अपनी सेक्रेटरिया किसी और को मेरे घर भेज सकते हैं मुझे आप तक तरलाग की फाइल पहुँचानी है जो आपको कौरियर के जरिये मेरे घर पहुँचा दे दूसरी जानिब से लॉयर का जवाब सुनकर इसने गहरा सांस लिया था और गाड़ी से पेपर निकाल कर इन पर आखिर कार दस्तखत करके चाज चुका था और सुबा या कियामत मुंतह सुल्तान के हस्ति पर कहर भर कर तूटने वाली थी अफजर ये क्या है आगाचान लाउंग में बैठे चाय का कप सामने रखे अकबार पढ़ने में मगन थे जब बाहर मौजूद कार्ड ने एक खाकी रंग का लिफाफा आगाचान के आगे पेश किया साहब जी ये बाहर कोरियर वाला देख कर गया है इस पर मौजधा वीबी का नाम लिखा है अच्छा तुम जाओ हम देख लेते हैं किसी अन्होने के एहसास से इन्होंने वो लिफाफा फोरण चाक किया और अंदर मौजूद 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 मौजधा की बरबादी के काकसात में जैसे इनके दिल की धरकन रोकी थी माथे पर पसीनें के कत्रे नमुदार हुए थे दस साल पहले हाशिर की की गई बात तिमाग में घुमी थी में कहां तो मैं कर चुका हूँ लेकिन इस बात की कोई गारेंटी नहीं कि कब इस निकाह को खतम कर दू यानि इसने अपना कहां सच करके दिखाया था मुंता सुल्टान को आखिराज इसने छोड़ी दिया था पेपर हाथ में पकड़े वो सोफे पर ढे गए सल्मान अली जो लाउन में दाखिल हुए थे आगजान को यूं सोफे पर गिरते देखकर फौरण इनके जानी बढ़े आगजान सब ठीक है ना आगे बढ़कर उन्होंने सहारा दिया था बिना कुछ बोले उन्होंने पेपर्स सल्मान हमदानी के हाथ में थमाए पेपर्स पर नजर पढ़ते ही सल्मान हमदानी की आँखे हैरत से फैली थी बिना किसी को कुछ बताए हाशिर हमदानी ने एक घटिया फैसला किया था फिर्दॉस फिर्दॉस के चन्मे मौजूद फिर्दॉस बेगम जो मुंतहा के लिए फिरेज जूस बना रही थी सल्मान हमदानी कुई उची आवास उनका यखलक दहल गई सब कुछ छोड़ें वो लाउंज में लाखिल भी क्या हुआ सब खेर तो है आप चिला क्यू रहे हैं तुम कह रही हो चिला क्यू रहा हूँ मेरा दिल कर रहा है मैं हाशिर को जान से मार दू ऐसी जलील हरकत इसने सोची भी कैसे ये देखो अपने लाटले सपूत के कारणा में पेपर्ज उन्होंने फिर्दोस बेगम की जानी फिके थे फिर्दोस बेगम ने कामते हातों से पेपर्स पकड़े थे और इस पर हुए दस्तख़त और पेपर्स देखकर जैसे जान हलक में आई थी नहीं, ये नहीं हो सकता, हाशिर ये नहीं कर सकता, नहीं महज वो दो लफज उनके मूँ से निकले थे अपने कमरे में हार सिंगार में मसरूफ मुंतहा कुल लाउंच में मौजूद शोर ने चौंका दिया कमरे का दर्वाजा खोल कर वो बाहर आई, और तेजी से सीडियों की जानी बढ़ी क्या हुआ तायमी, सब ठीक तो है, मुंतहा की आवाज सुनते ही फिर्दोस बेगम ने वो पेपर डुपटे के अंदर किये और चहरे पर जबरदस्ती की मुस्कान सजाई, इतना बड़ा सदमा हुँ मुंतहा की आसाप पर नहीं गिरा सकती थी कुछ नहीं, कुछ भी नहीं हुआ बेटा, अपने कमरे में जाओ, कुछ खास बात नहीं है जवाब आगजान की जानेंग से आया था आगजान की बाराओ बावाज में जैसे मुंतहा को वहां से जाने का इशारा दिया नजरे जुकाए और अपने कमरे के जाने बढ़ गई मेरे कमरे में आओ तुम दोनों, मुझे जरूरी बात करनी है आगाजान भारी आवाज में कहते अपने कमरे की जानिक बढ़ गए कॉल वेल पर आगाजान का नाम देखकर उसे हसास हो गया कि पेपर्स इन तक पहुँच चुके हैं सपाट चहरे के संग इसने फोन कान से लगाया अस्सलाम अलेकुम सर्द लहजे में दूसरे जाने सलाम भेज कर वो खामुश हुआ हमें आपकी सलाम की कोई जरुरत नहीं हाशिर हमदानी आपने अपना कहा आकिर सज कर दिखाया दिखा दी अपनी अवकाद कि आप एक घटिया और कमजर्फ मर्द है हमें इतनी बुरी उमीद आप से कभी नहीं थी इस मासूम बच्ची का क्या कसूर है जो आप इसको इतनी बड़ी सज़ा दे चुके है किस मूँ से हम उसका सामना करेंगे आगजान की जलाल भरी आवाज सुनकर हाशिर का चहरा मज़ेद सपाट हुआ आगजान उसे मासूम कहने से पहले आप उसकी सचाई जान ले तो आपको अंदाजा हो जाएगा क्यों कितनी बड़ी चालबास औरत है बस एकदम आगजान धाड़े थे मेरी बच्ची पर इल्जाम लगाने से पहले आप खुद अपने ग्रेबान में जाक ले तो अच्छा रहेगा एक घटिया और कमजर्फ मर्द होने का सुबूत आप बहुत अच्छे से दे चुके है कल के कल आप हवेली वापस आएं बाकी बात यही आकर होगी बिना कुछ सुने उन्हें कॉल कार्ट दी तुम मर जाओ मुंतह सुल्टान ये सब तुम्हारी वज़े से हुआ है तुम्हारा मेरी जिन्दगी में शामिल होना मेरी जिन्दगी की सबसे बड़ी हार है मैं तुम्हें इसके लिए कभी माफ नहीं करूंगा बालों को मुठी में जक्रे वो जैसे अपना जब्त आजमा रहा था जाए नमाज पर बैठा हो शक्त लगता था आज सारी दुआएं कुबूल करवाना चाह रहा था या अगर मेरी लगन सची है तो तु एक बार मुझे उस लड़की से मिलवा दे या तो उसे मुकमल मुझे दे या फिर उसे मेरे जहन से निकाल दे मेरी बरदाश्त कमजीद इंतिहान ना ले शिद्ध गिर्या से फ्याद करता गाजान सिद्धी की आज बेवसी की हद पर आया था एक जलक में इस समझदार इंसान को पल भर में दिवाना बना दिया था अगर मुकमल उसे मिल जाती तो ना जाने कौन से रूप सामने आते दिल की बेचैन होती हालत के सबब वो रोज एक उमीद के साथ जाता लेकिन कोई सुराग कोई पता उसे नहीं मिल रहा था हर जगे उसे तरलाश चुका था लेकिन कोई भी कड़ी हाथ नहीं आ रही थी रोज एक उमीद के साथ वो उसी मौल में जा रहा था लेकिन सब कोशिशे नाकाम थी हर जगे उसका पता करवाया लेकिन कुछ भी मुम्किन नहीं हो पाया और आज वो अपनी सब कोशिशों के बाद वो आकिर उस रब के हुजूर हाजिर हुआ था जो सब प्लानर करने वाला था इसकी शिदद से की गई दुआ शायद असमान से जा टकराई थी लेकिन उसे अभी मजीद इंतजार करना था मुन्ताह सुल्तान को उस खुश्बक्ती के लिए अभी बहुत सी तकलीफे सहनी थी कमरे में दाखिल होते ही उसे किसी अन्होनी का हिसास हुआ था जिस तरह अगाचान ने उसे जाने को कहा था इससे जाहर था कोई ना कोई एहम बात सरूर है दिमाग में जैसे अजीब से ख्यालात आ रहे थे जैसे कोई अन्होनी हुई हो या होने वाली हो ये मेरा दिल इतना बेचैन क्यों हो रहा है जैसे मेरी कीमती चीज़ मुझसे तूर जा रही हो ये दिल कोई अजीब हैसास क्यों हो रहा है आईने के सामने खड़ी वो अपने आप से सवाल कर रही थी कहीं हाशिव में तो कोई फैसला नहीं नहीं वो ऐसा कुछ नहीं करेंगे खुदी अपने ख्यालात की नफी करके दोनों हातों से इसने लिपस्टिक रगड़ी आज अपने सिंगार से ना जाने उसे क्यों खौफ महसूस हो रहा था या अल्ला जो मैं सोच रही हूँ ऐसा बिलकुल ना हूँ या अल्ला इस शक्स का दिल बदल दे उसे मुकमल मेरा कर दे दूआ के अंदास में हाथ उठा कर इसने अपने रप से फरियाद की लेकिन वो शक्स तो शायद बदल भी चुका था और किसी और का मुकमल हो भी चुका था हाशिर अली हमदानी की हट धर्मी आप सुन चुके है सलमान अब बताए हम किस मूँ से इस बच्ची का सामना करे बताए हमें कोई लफस हमदर्दी हमारे दामन में नहीं है जो हम उस बच्ची को कह सके हमने बारहा चाहा था कि रुकसती में देर ना हो लेकिन सेफ और से हाशिर और आप की वज़े से ये नामुम्कीन हुआ है बताएए कौन अपनाएगा उसे ऐसे कांट भरे रास्ते पर इसने मुंतहा बेटी को फेका है कि कोई भी हिम्मत करके इसका हाथ नहीं धाम सकता इन पेपर्स का सच हम कैसे अपनी बच्ची को बताए सल्वान अली कुछ बोल ही नहीं पाए थे कुछ नहीं है ना आपके पास कहने के लिए इसी तरह हमारे पास भी कुछ नहीं है अगरजान इनका धुका सर देखकर चिलाए थे शाजिया बेगम आपके पास कोई जवास है तो हमें बताए बताए इस मासूम बच्ची पर इस कयामत का सच कैसे खोलेंगे सद्मे की हालत में बैठी शाजिया बेगम के कान में आगरजान की आवास गुंजी थी फिर्दोस बेगम आपके पास कोई जवास है तो हमें बता दे बताए इस मासूम बच्ची पर इस कयामत का सच कैसे खोलेंगे सदमे के हालत में बैठी फिर्दोस बेगम के कान में आगाजान की आवाज गुंजी थी यकदम दर्वाजा धार की आवाज से खुला और दर्वाजे पर मौजूद शक्स को देखकर पेपर्स बेसाखता आगाजान की हाथ से गिरे थे मैं अपनी बच्ची को ये सच बताऊंगी जोबिया बेगम की सपाट आवाज सुनकर फिर्दोस बेगम शर्मिंदा की अता गहराईयों में गिदी थी इस फरिष्टा सिफ़त औरत के साथ हुई एतनी बड़ी ज्यादाती ने फिर्दोस बेगम को नज़र ठाने के काबिल नहीं छोड़ा था ये आप क्या कह रही है जूबिया बहू अगजान की मद्धम आवाज गुनजी मैं बिलकुल ठीक कह रही हूँ अगजान हाशिर की आँखों में मुन्तहा के लिए मैं नफरत बहुत पहले देख चुकी हूँ लेकिन मुझे इस से इतनी घटिया पन की उमीद नहीं थी और आद नहीं तो कल मुन्तहा को ये सच्चाई पता चल जाएगी तो इस चे अच्चा है अभी इसी वक्त वो इस कयामत को जेल ले ज्यादा देर खुशपहमी अच्छी नहीं है पेपर उठा कर वो कमरे से निकलती चली गई फिर दोस बेगम तेजी से इनके पीछे लपकी लेकिन आगाचान की आवाज इनके कदम रोक चुकी थी कमरे का दर्वाजा खोले जूबिया सपार चेहरा लिये अंदर दा किलुई गहरी सोच में गुम मुन्ताह जूबिया बेगम को देख कर चौंकी थी और दिल शुद्दत से धरका था बिना कुछ बोले उन्होंने पेपर मुन्ताह की हाथ में थमाएं ये क्या है कापते लहजे में इसने जूबिया बेगम की जानी देख कर कहा खुद खोल कर देख लो तुम्हारी बरबादगी का सामान आ चुका है चहरा अब भी सपार था तेजी से इसने पेपर्स कोले दिल की धरकन जैसे रुकी थी और सातो आसमान जैसे इस पर आ कर गिरे थे सया भवर आँखों में पानी भरता चला गया अम्मी ये कैसे हो गया अम्मी पेपर्स हाथ में पकड़े ओबिन पानी की मशली की तरह तरपी कपकपाते लब आंसु भरी आंके मलगज़ा हुलिया नकसक हर वक्त तयार रहने वाली मुन्तहा सुल्तान इस वक्त एक उजड़ी बेवा से के रूप में लग रही थी अम्मी ये कैसे मजीद बोलने से पहले ही वो जमी बोस हुई थी मा का दिल इसकी हालत देखकर फटा था चांती थी वो बरदाश नहीं कर पाएगी लेकिन ऐसी हालत होगी कभी नहीं सोचा था मुंतहा मेरी बच्ची हिम्मत मेरा बच्चा ये तेरी तकदीर में लिखा था उठ अम्मी क्यों मैं ही क्यों क्यों अम्मी मेरे साथ क्यों हुआ ऐसा क्या इस जालिम को जरा रहिम नहीं आया एक मरतब़ तो सोचा होता मैं इसकी मनकुहा थी अम्मी कोई गिरी पड़ी लड़की नहीं थी अम्मी क्यों किया इसने क्या कसूर था मेरा मुझे बताया तो होता मेरा कसूर मुझसे पूछा तो होता अम्मी सिर्फ एक बार पूछ लेता बिना पुछे बिना जाने इसने इतना बड़ा फैसला कर दिया अम्मी क्यों किया इसने उची आवाज में चिलाई कि हलक में खराशे आई थी बिलग बिलग कर रोती जुविया बेगम ने मुन्तहा को सिने से लगाया बाहर बादल शिद्दत से करजे थे शायद इसके गम में बराबर के शरीक थे अबर बरसा था और शिद्दत से बरसा अंदर और बाहर दोनों तरफ नमी की बोचार थी अम्मी क्यों रहम नहीं आया इस जालिम को अम्मी ये देखने से पहले मुझे मुझे महोत क्यों नहीं आई क्यों क्यों नहीं आई रोती कुलाती वो अपनी मां से फर्याद कर रही थी जिसका जूबिया वेगम के पास कोई जवाब नहीं था हम्मी मैं मत जाओंगी कहते कि ये जूट है हम्मी मुझसे नहीं सहा जाएगा हकीकत जानने के बावजूद भी वो इस जूटी उमीद पर थी कि ये सच नहीं होगा जूबिया वेगम के सबर का पैमानल अब्रेज हुआ था उची आवाज में रोती वो मुंतहा को सिने में भीज गई ये सच है और इस सच को तुम्हें मानना ही होगा हाशिर तुम्हें तलाग दे चुका है मुंतहा छोड़ चुका है वो तुम्हें जूबिया वेगम उची आवाज में चिलाई थी नहीं अम्मी मज़ीद बोलना इसके आसाब ने जैसे गवारा नहीं किया जहें तारीकी में डूपता चला गया मुंतहा मुंतहा मेरी बच्ची गाल थपतपाती वोसे होश में लाने की कोशिश करने रगी लेकिन मुंतहा सुल्तान के आसाब शायद कुछ देर सुकुन चाह रहे थे जो कि इसकी जिन्दगी से रूट चुका था यार ये तुने क्या किया बना बनाया काम बिगार दिया अगर प्यार से डील करता तो मान ही जाती लेकिन नहीं तुझे अपना खुसा अपनी अना अजीज है शाने को हद से जादा तैश आ रहा था ना मत ले उस औरत का साली ने सारा काम खराब कर दिया उसे मैं अपना भाई दे रहा था अपनी जान से प्यारी चीज़ दे रहा था इसके साथ साथ पैसा इज़त सब मिल जाता लेकिन नहीं सदा की घटिया औरत बस महबबत चाहिए दो टिके की इज़त नहीं और आ गई महबबत मानने जैसे मैं तो महबबत की दुकान सजाए बैठा हूँ ना अच्छा हुआ चली गए वरना मैं उसे अपने हाथों से मार देता यार क्यों पागलपन है ये और क्या बोले जा रहा है शानी मैं लेक्चर सुनने के मूड में नहीं हूँ इस वक्त मैं कुछ नहीं चाह रहा मुझे बस अब यहां से कुछ दिन के लिए जाना है अगर मैं यहां रहा तो पागल हो जाओंगा बालो को जकर कर इसने अपना गुसा कम करना चाहा जो साथवे आसमान पर जा पहुँचा था जविया के जवाब को सुने बगर इसने कल उसे आफिस से बाहर निकाल दिया था कल से वो अपने फिलेट में नशे में दूद पड़ा था काजान को इस मरतबा इसने पहले ही आगा कर दिया था इसलिए कोई जवाज बाकी नहीं रहा था कि वो इससे सवाल और जवाब करता ओ तो अब अपने भाई को छोड़ कर जाएगा क्या रह लेगा इनके बगर हमदान के पास इसके बात पर कोई जवाब नहीं था बता मुझे कंदे पर पंच रसीब किया इसने हमदान से इस तफसार किया बोल अब चूप क्यों है कोई जवाब नहीं है न तेरे पास बोल नहीं मेरे पास कोई जवाब नहीं नहीं रह सकता मैं अपने भाई के बगए डबडे भींच कर वो उची आवाज में चिलाया और साइट टेबल पर मौझूद गिलास को एक जटके से जमीन पर फेका लेकिन अगर मैं उनसे दूर नहुआ तो मैं पागल हो जाओंगा और मेरा पागलपन किसी की मौत कबास बन जाएगा इसलिए मेरा दूर रहना ही अच्छा है और शानी मेरे बाद तुने भाई का ध्यान रखना है इंको किसी भी तरह इस लड़की तक नहीं पहुशने देना वरना मैं तुझे जान से मार दूँगा सारा मलबा इसने जिशान के सर पर रखा यार ये तो तू क्या कह रहा है तेरा जलाद भाई मेरी जान ले लेगा अगर उसे कुछ भी पता चला कि मैं कोई रुकावट खड़ी कर रहा हूँ मैं कुछ नहीं जानता बस तुने मेरा ये काम हर हाल में करना है और याद रख मुझे उस लाल हिजाब वाली का पता भी जल्दी चल जाना चाहिए इसको तो मैं किसी हाल में भी नहीं छोड़ूँगा सरयाम थपड मारा था सरयाम जलील ना किया तो मेरा नाम भी हमदान सिद्धी की नहीं एक महीने में मैं कैसे सुकून से रहा उमीद करता हूँ तो यहां सब अच्छे से समाल लेगा शानी महें सर हिला कर रह गया अगर कुछ बोलता तो ना जाने हमदान इसके साथ क्या सुलूक करता हाशेर को कमरे में दाखिल होते देखकर जवेरिया अपनी जगे सिम्टी थी कल से वो एक ही लेबास में मौजूद थी सपाट चहरे के संग वो एक जगे वैठी थी मुझे समझ नहीं आ रहा कहां से शुरू करूँ मेरी वज़े से इतनी बड़ी मुश्किल तुम्हारे हिस्से में आ गई लहजे में शदीर शर्मिंदगी थी लकिन जवेरिया कुछ भी नहीं बोली मैं तुमसे कुछ नहीं पूछूंगा जवेरिया क्योंकि मुझे यकीन है कि तुम कभी भी कुछ गलत नहीं करोगी मैं नहीं चांदा तुम बहां क्यों गई थी और तुम्हारा क्या मजबूरी थी मेरी वज़े से तुम्हें ये ये दिन देखना पड़ रहा है ये मलाल ताउमन नहीं जाएगा मैं तुम्हें इस रिष्टे को निभाने के लिए कभी मजबूर नहीं करूँगा जिस दिन तुम्हें मुझे पर आतिबार आएगा तुम खुद सज बताओगी और इस रिष्टे को नाम भी दोगी किसमत ने अगर साथ चोड़ दिया है तो मेरा फर्ज है कि मैं इस रिष्टे को निभाओ कमजर्फ मर्द भूल गया था कि एक रिष्टा पहले भी किसमत ने जोड़ा था जिसे वो अपनी खुदगर्जी के भेंट चड़ा चुका था मन पसंद चीज मिल जाने पर वो एक नेमत ठुकडा चुका था मैं आज हवेली जा रहा हूँ और मेरा जाना बहुत जरूरी है गर में हर चीज मौजूद है ये फोन डखो किसी भी चीज की जरूरत हो मुझे फोन कर लेना मैं जल्द लोटाओंगा और हाँ तुम्हारे घरवालों से भी बात करूंगा नहीं आप इसे कोई बात नहीं करेंगे उन्होंने जो डाग मुझ पर लगा कर उस घर से निकाला है मैं नहीं चाहती कि आप वहां कभी जाएं क्या मुझे मजबूर करें उमीद करती हूँ आप मेरी बात समझेंगे इस पूरे अरसे में अब जवेरिया कुछ बोली थी हाशिर को उसकी बुखलाट ने चौकाया लेकिन वो नजल अंदास कर गया ठीक है मैं चलता हूँ अपना ख्याल रखना कल शान तक लोटाओंगा उसकी हिम्मत कैसी हुए आगाजान ये गलीज हरकत करने की क्यों किया इसने मेरी बहन के साथ ऐसा बोले आगाजान चवाब दे मुझे आपने ही निकाह करवाया था और अब आप ही जवाब देंगे लाउंज में इस वक्त सब अफराद मौजूद थे सुल्तान अली तो ये ख़वर सुनकर बिस्तर से लग गए थे रात से सुबह हो गई थी और कोई भी इस रात को सो नहीं पाया था खुशी के मारे शाइना और तुबह बेगम की नीन भी उरंचू हो चुकी थी मुंतहा की बरबादी पर वो दोनों अपनी खुशी रात ही मना चुकी थी एक जानिब खड़ी दोनों मा बेटिया मुंतहा की हुई बरबादी का मधीद तमाशा देखना चाह रही थी जवाज नहीं होगा एक और धमाका आप आपने जैसे उनके कमसोर वजूर पर किया नहीं नहीं बेटा आप ये कदम मत उठाइएगा आगजान को अपना शेराजा विखरता हुआ मितलगा कोई सुझा उनको समझ नहीं आ रहा था आगजान मुझे तो लगता है मुंतहा की कोई गलती होगी हाशिर ने यूहीं तलाक नामा नहीं भेज दिया तुबा विखम ने एक तंस का शदीद वार किया था तुबा वेटी आप चूपी रहे तो अच्छा है ये हमारे घर का मामला है और आप अब पराई हो चुकी है हमें किसी की राय की जरुरत नहीं बिलकुल भी नहीं आगजान का मुझ तोड़ जवाब तुबा विखम का रंग फक कर गया सुर्क चहरे के संग वो बक्ती जगती वहां से कमरे की जानी बढ़ गई अम्मी हाशिर मुझे छोड़ दिया अम्मी हाशिर नील में भी वो उदासी से इसी सतमगर को बुकार रही थी बुकार की शुद्ध थी के कम होने का नाम नहीं ले रही थी माथे पर गिली पटियां रखती जूबिया बेगम की आँखे पुर नम थी मुरात मुन्तहा की बेहुशी ने उनके हाथ पाव फुला दिये थे अतनी बच्ची को यूँ सदमे से बेहुश होता देखकर कलेजा मुझ को आया था तकलीफ हद से जादा थी लेकिन इस कमजर्फ के लिए एक भी नफरत भरा लख्स मूझ से नहीं निकला अम्मी हाशिर मेरा बच्चा बस कर फूट फूट कर रोती उन्होंने मुन्तहा को सीने में भीचा था मेरी बच्ची ये मेरी गलती है कि मैं तुझे सबर का कहती रही एक बार तो तेरी बात सुन लेती कैसी बुरी मा हूँ मैं जो अपनी बेटी को तकलीफ में धकेलती रही मुझे माफ कर दे मेरी वज़े से हुआ ये सब मैं तेरी खुशियां की कातिल हूँ आसो कत्रा कत्रा निकल कर मुंतहा के बालों में ज़ग हुए हाथ को उठा कर उसने जूबिय वेगम के मुँपर रखा नहीं अम्मी नहीं मत रोए आपकी कोई गलती नहीं मैं ही मैं ही गलत थी जो एक सराब के पिछे भाग रही थी हिम्मत यगजा करके वो बोली और दोबा रब इस्तर पर गिरी थी नाजुक जान खत्म हो कर रह गई थी सद्मा ही ऐसा था तो अगर हिम्मत भी करना चाहती तो इस सत्मगर का जल्म सारी हिम्मत खत्म कर रहा था ओख माम जस्ट चिल ऐसे छोटे छोटे खतावात तो मिलते ही रहते हैं आप बस शाम की तमाशे के लिए खुद को रेडी करें और सोचे के इसको कैसे इंज्जॉय करना है बालो की लटको उंगलियों पर घुमाती वो तुबा वेगम को अपने जहरीले मशुरे दे रही थी चुप कर जाओ शाइना इस वक्त मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा ये ना हो तुम्हारी बखवास मेरे सबर का पैमाना लब्रेस कर दे जाओ यहां से तुबा वेगम की डाट सुनकर वो चुप हो गई बुरे मुँ बनाती कमरे से बाहर निकलने की वाली थी जब लाउन में शोर की आवास गुझी ओख मौम गुस्ता छोड़ो देखो हाशिर आ गया अब मुंतहा सुल्तान की बरबादी का तमाशा देखने का ज्यादा मसा आएगा तेजी से वो लाउन की जनी बढ़ी तुबा बेगम भी गुस्ता छोड़कर चहरे पर मस्नुई दुख सजाए नीचे की जानी बाई जहां हाशिर मुझरिमों की तरह सर जुकाए खड़ा था लाउन में हाशिर की आवास सुनकर पूरा जिसं जैसे समाद बना बैट से उटकर वो पेपर उठाए तेजे से नीचे की जानी बढ़ी जहां हाशिर बीच ओ बीच खड़ा आगाजान के गैज उकजब का शिकार था नंगे पाव मलगजे विखरे खुलिये में सीडिया उतरती वो तेजे से लाउंज में दाकि लूए सबको पीचे हटाए वो हाशिर के रूबर हुआई हाशिर जो आकाचान की जानी मुतवजे था मुंतहा को सामने देखकर चहरे पर तनफुर वाज़े हुआ हाशिर ये क्या है मैं इन पेपर्स को नहीं मानती आपने मुझे तलाक नहीं दी है ना ये जूट है ना हाशिर बताएं सबको ये जूट है आप मुझे नहीं छोड़ सकते दिवानों की तरह हाशिर सवाल करती वो सबकी आँखो नम कर गई पर दोस बेगम तो नजर उठाने के काबिल नहीं रही थी हाशिर आप कुछ क्यों नहीं बोल रहें बताएं सबको ऐसा कुछ नहीं है आप मुझे नहीं सोड़ सकते ऐसा मुंकिन ही नहीं बाजू पर हाथ रखकर इसने दोबारा फर्याद की लेकिन उस अपाट चेहरा लिए बस सामने देख रहा था हाशिर बोले न आप चुक क्यों है जवाब दे मेरे सवाल का सबको बताएं कि जूट है आगाजान ने तो रुकसती का फैसला भी कर लिया है और आप खामुश खड़े हैं हाशिर का सदमा जैसे मुंतहा के दिमाग पर असर कर गया था ये पेपर बिल्कुल ठीक है मुंतहा सुल्तान और ये ड्रामा करने के जरूरत नहीं है फिकारत से भरपूर लहजे में कहकर हाशिर ने एक जटके में उसे बाजु से पकड़ कर दूर धके ला बेसाफता उस अमीन बोस हुई हाशिर एकदम आगाचान उंची आवाज में चिलाए और आफाग भी आगे बढ़ा अपने हाथ काबो में रखे बना भूल जाएंगे के आप इस घर के बड़े बेटे हैं नहीं आगाचान कोई कुछ नहीं बोलेंगा आज सिफ हाशिर बोलेंगे बोले हाशिर ये पेपर जूट हैं बोले ना सवाल करते में रोई थी जूबिया बेगम ने आगे बढ़ कर उसे संभालना चाहा लेकिन इसने हाथ के इशारे से नहीं रोका ये मेरे और हाशिर के बीच का मामला है इसमें कोई भी नहीं बोलेंगा सूबिया बेगम उतनी जगे खड़ी रह गई मुंता अपने रूम में जाओ अगाजान हाशिर से बात करेंगे आफाक में मजीद ये सब सुनने की और देखने की सकत नहीं थी उची आवाज में चिला कर इसने मुंता को वहां से भीजना चाहा आफाक का बस नहीं चल रहा था कि हाशिर को जान से मार दे भाई मैंने कहा ना कि ये मेरा और हाशिर का मामला है कोई बीच में नहीं आएगा क्या आपको सुनाई नहीं दे रहा मुंता भी जवाबन उची आवाज में चिलाए थी आगाचान ने आगे बढ़कर आँख के इशारे से आफाक को रोका था आप जवाब देना हाशिर बताए मुझे गाल पर हाथ रखकर उसने हाशिर का रोक अपनी जानिब मोड़ा लेकिन उसने फोरान हाथ छटका मुंतहा ये पेपर्स बिलकुल सच कह रहे हैं मैं तुम्हे तरलाग दे चुका हूँ जबड़े भीच कर इसने सफती से कहा जूट बोल रहे हैं आप मैं नहीं मानती इन पेपर्स को बिलकुल भी नहीं पल भर में इसने इन पेपर्स को चन टुकडों में तक्सीम किया और एक चानिब फेगा ये हैं इनकी हकीकत नहीं मानती तो बस नहीं मानती लिटाई का मुझारा करती वो हाशे को मजीद गजब दिलवा गई इतनी बेशरम हो तुम क्या जरा शरम लिहास बागी नहीं है क्या डिरामा कर रही हो तुम्हें तो खुशी से पागल हो जाना चाहिए कि मैं तुम्हें छोड रहा हूँ ताके तुम मेरे भाई से शादी कर सको धड़ा धड़ जैसे ट्रेन इस पसे गुजरी थी आँखे हैरत से फटने के करीब हुई तुम और तुम्हारी मा दोनो एक जैसी हो मुंता सुल्तान मेरे चाचु को अपने हुसन के जान में फसा कर मेरी खाला की हक को खा गई मेरी खाला की जान ले लिए तुम्हारी मा ने और सच जाना चाहती हो तो पूछो अपनी माँ से कैसे इसने मेरे चाचु को अपनी महबत के जाल में फसाया और आज जुमने भी यही काम किया जूविय वेगंग बे साखता दिल पर हाथ गया इतना गंदा इल्जाम वो भी अपने लाडले भतीजे की मुझे जुविय वेगंग को सदमे से दोचार कर गया मेरे भाई को अपने हुसन के जाल में फसा कर उसे अपना असीर बना लिया भाई सदमे से गुम अशर चलाया क्या बोल रहे है आप आप होश में तो हैं जो मुझे आ रहा है बकते चले जा रहे हैं अगर आगे बढ़कर इसने अशर का गिरेबान पकड़ा था, देखो यही चाहती थी न, तुम आ गया तुमाना सबसे बड़ा हमदर्द, एक जटीए में इसने अपना गिरेबान छुड़ाया और अशर को दूर धकेला और मुंतहा की जानिब मुड़ा, अरे तुम जैसी हास करती तुम, हाशिर की जुबान आज शायद मुंतहा की जान लेने वाली थी, एक जटके में इसने अपना गिरेबान छुड़ाया और अशर को दूर धकेला, अर मुंतहा की जानिब मुड़ा, अरे तुम जैसी लड़की से तो अच्छी तवायब जादिया होती है, जो क हास कम ना जायज रिष्टा भी रखे तो डंके की चोट पर रखती है, लेकिन तुम, मेरे सके भाई के साथ, तुफ है तुम पर मुंतहा, कुछ तो लिहास कर लेती, हाशिर की जुबान आज शायद मुंतहा की जान लेने वाली थी, कयामर की घड़ी क्या होती है, मुंतहा क को, इतनी बेयतिबारी, इतनी नफरत हाशिर, मैं आपकी बेयतिनाई को महबबत समझती रही, लेकिन यह तो हमेशा से नफरत की सूरत थी, आपने मुझे खुद से नजरे मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा हाशिर, आप भी जूट पर जूट बोल रही हो, कितनी बेशरम हो तुम, कि यह तस्वीरे भी जूटी हैं, देखो, अपने कारनामा को, इसने मुबाइल मुंतहा के सामने किया, तस्वीरे देखकर मुंतहा भी हखका बखका रह गई, यह जूट है, नहीं, यह जूट है, कापते हाथों से इसने मुबाइल पकड़ा, मारिया, यह तेजी से वो मारिया की जानिब बढ़ी, मारिया, यह जूट है न, बोलो, यह जूट है, मारिया की आखे भी हैरत से फटी थी, भाई, ऐसा कुछ नहीं था, और यह तस्वीरे आपके पास कैसे आई, मारिया ने सवाली अंदाज में हाशिर की जानिब देखा, मैं नहीं जानता, और म लेकिन अब मजीद नहीं, मैं हाशिर हमदानी, बकायमी होश और हवास तुम्हें, यानि मुंताह सुल्तान को तलाग देता हूँ, तलाग देता हूँ, तलाग देता हूँ, यगदम सब पर सकता तारी हुआ, पल भर में हाशिर ने मुंताह को आस्मान से जमीन पर पठका, नहीं, ठकन जदा सी वो जमीन पर बैठी, जमीन वो आस्मान जैसे साकित हुए, हाँ मुंताह सुल्तान, मैं तुम्हें, आगरजान के भारी हाथ ने हाशिर की बोलती बंद की, बहुत बक्वास कर ली हाशिर हमदानी, आपने इतना गंद, इतना जहर कैसे भर लिया, लानत तो आप पर है कि आप बेविनिया तलाग दे चुके है, लानत तो आप पर है हाशिर हमदानी के एक फरिष्टा सिफत औरत पर इलजाम लगा रहे हैं, अब आप सच सुने, मैं बताता हूँ सच क्या है, आपकी खाला, खुद सुल्तान अली को छोड़कर शादी की रात ये सारा जहर इन ही की करम नवाजी थी, सक्ती से उन्होंने शाइनक हाथ थामा, शाइना ने भी हाथ दबा कर तूबा वेगम को होसला दिया, आपकी खाला किसी और को पसंद करती थी, एन शादी की दिन, वो अपने आशिक के साथ भाग गई, जूबिया वेगम ने तो खा हाशिर को गूमते महसुस हुए, जूबिया वेगम तेजी से मुनतहा की जानी भाई, जो सक्ता ज़ादा जमीन पर बैठी थी, आफाक का सबर का पैमाना भी लवरेस हुआ, आगे बढ़कर इसने पे दर पे वार हाशिर के मुँँ पर किये, घटिया इनसान, तेरी वज़े से मेरी बहन किसी को मुँ दिखाने के काबिल नहीं रही, इतना गंदा इल्जाम लगाते तुझे मौत नहीं आई, रुक जाए भाई, हिमत यगज़क ये सपार चेहरे की संग वो खड़ी हुई, और आफाक को एक चानिब किया, आगे बढ़कर हाशिर का गिरेबान थाम कर इसने सुर्क आँखे, उसकी आँखों में गाड़ी, आज दूसरी मरतबा, तवायब कहा है, दूसरी मरतबा, गटिया इल्जाम लगाया है न, मुझ पर गाली दी है न, मुझे ये गाली तुम्हें भी लगेगी, बद्दुआ है मेरी के तुम्हारा किसी तवायब से सामना हूँ, बद्दुआ है मेरी के तुम भी तड़पो, कुरलाओ, बद्दुआ है मेरी के सारी जिन्दगी सुकून के लिए तरसो, बद्दुआ है मेरी के कोई खुशी तुम्हे रास ना आए, सिसक सिसक कर जिन्दगी गुजार दो, मुझे क्या छोड़ोगे, मैं तुम्हें आज हर रिष्टे हर तालुक से आजाद करती हूँ मर गई मुंताह सुल्टान की महबबत कतल कर दिया तुमने आज तमाम रिष्टों का सारी महबबत कत्रे में चली गई हाशिर अली हमदानी दुनिया के लिए तो इश्क दूा की मानिन होता है लेकिन ये इश्क मुझे बदूआ की सुरत में नमाजा गया है और शायार ये बदूआ मुझे एनाम के तौर पर दी गई है क्योंकि मैं इश्क में हद पार कर गई थी हर हद से बड़ी हुई चीज बरबादी मही लाती है अच्छा हुआ, तुमने मुझे मेरी अवकात बता दी हाशिर, कम असकम मैं अब खुश फहमी में जिन्दगी नहीं गुजारूंगी। दूआ करना हाशिर हमदानी, कि दोबारा जिन्दगी में हमारा आमना सामना ना हूँ, आज से मेरी यही दूआ है, कि तुम मुझे कभी न नजर आओ, और जिस दिन ये सामना हुआ ना, उसी दिन मौत को गले लगा लूँगी। अज में मुंताह सुल्तान, आज हाशिर अली हमदानी से अपना हर तालुक, हर वास्ता खत्म करती हूं, सुन लिया अपने सबने, इस शक्स का मेरे माँबाप, मेरे भाई और मुझ से कोई रिष्टा नहीं रहा, जिस शक्स को भी हाशिर अली से रिष्टा रखना है, उसे फिर मुंता सुल्टान से तालुक को मानना होगा। सब को सकते के आलम में छोड़कर हाशिर अली के जुबान पर कुफल डाल कर वो अपने रूम के जानिब बढ़ गई। उसे रोकने का जवाज किसी के पास बचा ही नहीं था। मैंने तो वोक होया है जो मेरा था ही नहीं लेकिन इसने वोक होया जो सिफ उसी का था। हाशिर मुझे उमीद नहीं थी कि तुम इतना गिट जाओगे। इन जूटी दो टिके की तस्वीरों को देखकर तुमने यकीन कर लिया। कुछ तो सोचा होता हाशिर के तसावीर तुम्हारे पास कैसे आई जहां तक मुझे समझ में आ रहा है तुम किसी मौके की तलाश में थे और वो मौका आज तुम ही मिला तो तुमने सोचा इससे फायदा उठा लिया चाए। सल्मान अली के अलफाज ने हाशिर को नजर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा। लाउंज में इस वक्त सल्मान अली, फिर्दोस बेगम और आगा और अबीजान मौजूद थे। आपने तो एक बार अपनी बहन का भी नहीं सोचा हाशिर भाई, क्या आपके इस फैसले से मेरी जिन्दगी पर क्या असर पड़ेगा, अगर वो शक्स भी मुझे आपकी तरह तलाग देते तो आपका तो कुछ नहीं जाएगा, हाँ, मेरी इज़त पर जरूर धबा लगेग आपको तो कोई परवा नहीं किया आपकी बला से कोई जीए या मरे, आप एक नहायत खुदगर्ज इंसान है, काश में आपकी बहन ना होती, अपनी मा जाई के मुझे से ऐसी बाते सुनकर खुद को जमीन में दफन करना चाहा, भाई, मुझे तो शर्म आ रही है कि मैं आप का भाई हूँ, आपकी इजद थी मुंतहा, जिसे आपने सर्यान बे निलाम कर दिया, घना साया थे आप, लेकिन आप तो उसके लिए कड़ी धूप से जैसे साबित हुए, मेरे लिए वो मारिया जैसी थी, एक मरतबा तो हमारे रिष्टे का सोचा होता, एक मरतबा तो आप अपनी सोच को मलामत करते, आपने तो मुझे इसके सामने नजर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा, गाली दे दी हमारे पाकी जर रिष्टे को, मुझे यहां आना ही नहीं चाहिए था, अगर अंदाज़ा होता कि इतना गंदा इल्जाम मेरे सर आएगा तो मैं यहां आता ही आना ही कैंसल कर देता, और तसावीर का सच तो अब मैं कभी नहीं बताऊंगा, क्योंकि कोई सफाई, कोई वज़ात आपके दिमाग का फतूर खतम नहीं करेगी, अशर मजीद कुछ कहे बिना, वहां से उपर के जानी बढ़ गया, हाशिर अली हमदानी, मैं आपको अपनी अपने नाम, अपनी धन दौलत से आग करता हूँ, आज के बाद मेरा आप से कोई तालुक नहीं है, निकल जाएए मेरे घर से, आपकी इस घर में कोई जगे नहीं, फिर्दोस बेगम कान खोल का सुन ले, अगर आपने हाशिर से कोई तालुक या वास्ता रखा तो मेरा मरा हुआ, मुँ देखेंगी, फिर्दोस बेगम ने इनके इतने सक्त फैसले पर यखलक काम पी थी, मा का कलेजा मुँ को आया, लेकिन इसकी गलती बलके गुना काबिले माफी नहीं था, आहिस्ता आहिस्ता सब हाशिर को अकेलर छोड़ कर अपने कमरे के जानी बढ़ गए, औ वारी की तरह लाउंज में खड़ा रह गया, सब रिष्टे सब सहारे आज हाशिर अली रूट चुके थे, इन रिष्टों को खतम करने वाला भी वो खुद था, अगली जिंदगी हाशिर को जैसे अंधेरों में घिरी नजर आ रही थी, अपने माबाब, बहन भाई, सब वो अपनी अना में हार गया था, और खसारा इसके हिस्से में आया था, ये खसारा ऐसा था कि जिसका कोई नेमल बदल नहीं था, किसमत के ना जाने किस मोड पर हाशिर अली हमदानी को दोबारा इस हवेली में लोटना था, लेकिन इस वक्त इसके लिए हवेली में कोई जगे न एक साल बीच चुका था, मुंताह सुर्टान का दिल तो इसी दिल मर चुका था, जिस दिल वो सितमकर उसे बेगुना होने के बावजूद इतनी बड़ी सुजा दे गया, लेकिन अपने मुर्दा हुए दिल के संही, अब इसने अपनी जिन्दगी कुजानी थी, मर तो हाशिर यली हमदानी भी हवेली वालों के लिए गया था, इसका नाम, इसका जिकर, कोया इस हवेली में ममनू हो ठुका था, कोई नहीं जानता था, वो कहा है, किस हाल में है, किसी को भी शायद इसकी जाद से कोई सरोकार नहीं था, अपनी नफरत, वो ऐसे सब के दिल में भर गया था कि आज कोई शक्स इसको अच्छे तो क्या बुरे लफजों में भी याद नहीं करता था अशर भी अगली सुबा बिना बताए बिना किसी से मिले वापस इंगलेंड लोड गया भाई का दिया जखम इतना गहरा था कि अब शायद ही वो कभी इधर कर रुप कर पाता क्या कर बिला चेहरा कुछ और रोशन लग रहा था हां वो तुम्हें अम्मी बुला रही थी कह रही थी के खाना टेबल पर सेट कर दो खाना बिल्कुल रेडी है और जानती तो हो कि आगा जान तुम्हारे बिना निवाला भी हलक से नहीं उतारते और जब तक तुम टेबल सेट न इसका अजनबी अंदास मारिया को आगे बढ़ने ही नहीं देता था कुरान पाक को गिलाफ में लपेट कर दो पटी चपल पाउ में पहने वो मारिया के पिछ आई चेहरे पर मद्दा मुस्कुराहत सजाए वो खानसमा के साथ टेबल सेट कर रही थी मैं जानता था मेरा बच्चा इधर ही मौजूद होगा इसलिए मैं सबसे पहले आ गया अगाजान ने मीठी नजर मुन्ताह के उडले चेहरे पर डाल कर कुर्सी संभाली जानती हूँ आप मेरे बगर खाना नहीं खाते प्लेट में सालन डाल कर इसने चपाती आगाजान की जानी बढ़ाई पहले मेरा बच्चा फिर मैं खाऊंगा एक निवाला उन्होंने मुन्ताह की जानी बढ़ाया मुन्ताह जो जिन्दगी के मानी भूल गई थी आज सिर्फ आगटान की बदलत दोबारा इस जिन्दगी को जी रही थी सब कुछ बदल चुका था खुशियों भरा घराना अब एक विराने में तबदिल हो चुका था कब वापस आओगे एक साल गुज़र चुका है आप नहीं जानते कि आपके डांट मुझे कितना को सुकून देती है मेरे सारे दिन की धकन उतार देती है हमदान का महबबत से भरपूल लहचा काजान के चहरे पर मदधम मस्कुराहत लाया बात मत बदलो बताओ कब आओगे जब आप मेरी मर्जी से शादी करेंगे बेसाखता इसके मूँ से निकला हमदान नो मोर बकवार अंडरस्टैंड तीके चतून के संग इसने जवाब दिया ओख भाई जस्ट किडिंग ऐसा कुछ नहीं है हमदान ने आँखे मेच कर गहरा सांस लिया और बात संभाली भाई यह आपका ही तो खौब था कि मैं इंगलेंड में अपनी कमपनी की ब्रांच उंबन करूँ और आपका खौब मैं भूल जाओ नामुम्किन इसलिए आपका इनादान भाई अभी नहीं आ सकता सो आप अभी सबर का दामन थाम कर रखे बहुत जल्द आपको तंग करने आऊंगा फिर आप मुझे यहां दोबारा मत भेजेगा जानते हो माम बहुत परेशान रहती है तुम भी दूर चाचुके हो और मैं भी माम को कोई खुशी नहीं दे पाया मलाल होता है कि काश में माम को उनका सुख दे पाता लेकिन मैं खेर तुम बताओ कमपनी कैसी जा रही है कोई प्रॉफिट भी हुआ या नहीं भाई आप हर रोज बात बदल जाते हैं भूल जाएं कि वो लड़की आपकी किसमत में थी हमदान मैं भूल चुका हूँ और इस बारे में आप कोई बात नहीं करना चाहता हमदान को एक कोना सुकून महसुस हुआ जैसे दिल से भारी बोज सरक गया हो चले भाई मैं फोन रखता हूँ शाम को जरूरी मिटिंग है रात में आपको मैसेज करके सूनगा ओके अपना ख्याल रखना माम को भी कॉल कर लेना अलविदाय कलमात अदा करके इसने फोन रखा चेयर से टेक लगाकर इसने आँखे मुंदी छमसे वो लाल हिजाबी चेहरा आँखों के सामने आया रोजे अवल की तरह वो चेहरा आँख से उढ़र नहीं हो पाया था लाग जटकता लेकिन शायद उस वजाबी चेहरे को भी जिद हो गई थी कि गाजान सिद्धी की का पीछा नहीं छोड़ना उस चांड की खौाइश तो कबसे छोड़ चुका था लेकिन बेबस दिल किसी दूसरे महरम जाद के लिए तयार भी नहीं था दिल था कि आज भी उस इकलोते चांड का तलबगार था पर वो चांड शायद इसकी पहुंच से काफी दूर था उमीद पर दिन्या काइम है और मैं भी इस उमीद पर काइम हूँ कि आप कभी न कभी मेरी दस तरस में जरूर आएगी यकीन भरे अंदाजम सोचता हूँ आखी मून गया यह एक आला होटल की आला तकरीब थी जहां मर्द वोजन जदीद लबास पहने महंगे और हाई क्लास के जाम हाथ में थामे आज के स्पेशल गेस्ट के इंतिजार में थे लाइबा खान बलेक वेस्टरन लॉंग मैकसी में मलवूस हाथ में सॉफ्ट डिरिंग पकड़े बेजारियत से आज के स्पेशल गेस्ट के इंतिजार में थी साल का दूसरा बड़ा प्रोजेक्ट था जो लाइबा के हाथ से जा चुका था और वो प्रोजेक्ट हाशिर अली के हिस्से में आया था स्टेज पर आया लाइबाक इसकी प्रेसनलटी देखकर हग दक रह गई वह मौझूद लड़कियों की नजर इस पर ऐसी टिकी के पलटना भूल गई पूरे एक साल बाद वो इसके सामने मौझूद था जलाल संस के प्रोजेक्ट के बाद इन दोनों का कभी सामना नहीं हुआ था और पहले प्रोजेक्ट की हार की वज़े से वो पार्टी में मौझूद नहीं थी अब दोबारा एक साल वाद दोनों रूबरू मौझूद थे मिस्टर हमदानी कॉंगरिचुलेशन साल का दूसरा बड़ा प्रोजेक्ट भी आखिर आपने अपने नाम कर लिया और ये बहुत बड़ी अच्यूमेंट है सो इस कामियाबी के बारे में अपनी राए हमें पेश करें कि कामियाबी के सफर आखिर कैसा रहा कामियाबी का सुनते ही इसके जहन में मुंतहा का अक्स नुमाया हुआ गहरा सांस लेकर इसने जैसे पुराने ख्यालात को जटका कुछ कमपनी को हार नसीब हुई और यह मेरे लिए नहायत अफसोस की बात है मेरी वज़े से किसी की हार हो एक नजर लायबा के जानी डाल करो दोबारा सामने मुतवज्ज हुआ हर इनसान का हगदार है और मेरी यही सोच है कि कामियाबी हर इनसान का मुकदर बने लेकिन य यही जितनी महनत इतनी कामियाबी hoped so कि आप समझ सके इससे ज्यादा मैं कुछ कहना नहीं चाहूंगा वकट की कदर करेगे तो वक्त आपकी कदर करेगा और वक्तकी कदर मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ इसलिए मजएद रूप कर मैं यहाँ वक्त जान नहीं कर सकता सो अल्लाहाफिस सपार्ट अंदाज से कहता हुई इस होटल से निकलता चला गया मज़ीद किसी में हिम्मत नहीं थी कि हाशिर अली हमदानी को रोक सके लाइबा खान की नजरों ने दूर तक हाशिर अली हमदानी का पीछा किया तुमने एक खाना खा लिया लाउंज में बैठा कॉफी का घूट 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 ठलक में अतारता इसने जवेरिया से इस्तफार किया बलेजा हर एहसास से आरी था आप जानते हैं कि मैं आपके बगर खाना नहीं खाती फिर ये सवाल पूछने की वज़े हाशिर के साथ जूटकर बैठी जवेरिया ने कंधे पर उंगलिया गुमाए एक अदा से कहा खा लिया करो चानती हो मैं लेट हो जाता हूं मेरी वज़े से भूका मत रहा करो हाशिर आप जानते हो ना कि मुझे आपकी आदत हो चुकी है तो फिर ये सवाल क्यों करते है कंधे पर सर रखकर इसने मज़ीद फासले खतम किया आदते बनाने से पहले इनसान को उस आदत के बारे में जान लेना चाहिए और बुरी आदत से तो दूरी बनानी चाहिए आदते देखकर नहीं बनाई जाती बस बन जाती है जवाब दूबदू मिला खर छोड़े आप इतनी बड़ी कामियाबी आपके हाथ आई है मैं बहुत खुश हूँ कि इस साल का दूसरा बड़ा प्रोजेक्ट आपके नाम हुआ है काफी कमग इसके हाथ से लेकर टेवेरिया ने मूँ से लगाया हाशिर इसकी हरकत पर महज जब्त करके रह गया जिस मनपसंद चीज को वो हासिल करने के लिए एक खास नहमत को ठुकरा चुका था आज वही मनपसंद चीज इसके दिल से उतर चुकी थी लाव करीब लाने की कोशिश करता अपने रिष्टे को बारहा कोई नाम देना चाहा लेकिन मनतहा सुल्टान की आहा बद्दुआ शायद दोले दिल वा दिमाग में ऐसे खब चुकी थी कि कोई भी ताकत उसे बाहर नहीं निकाल सकी जवेडिया करोशन टेहरा मनतहा की बद्दुआओं के जिरे असर अब सया लगने लगा था वजू करके इशा की नमाज अदा किये वो अभी बैठी ही थी कि जूबिया वेगम कमरे में दाकिल हुई मामौल की तरह हाथ में आज भी दूद का गिलास था हर मरतबा कमरे में दाकिल होते ही ने ऐसा मैसुस होता जैसे वो किसी वीरान बयाबान कमरे में आ चुकी हो ड्रेसिंग पर सजा सारा मेकप, का सामान, परफ्यूम्स, कपड़े सब कुछ इसी रात आग की नजर हो चुके थे हाशिर के सामने तो वो इस रात बहादूर बन गई लेकिन कमरे में आकर ऐसी बिखरी थी कि कोई हमदर्दी, कोई महबब, कोई दिलासा उसे जोड़ नहीं पाया था सारी पसंदिदा चीज़े, इसी रात वो आग में जोंक कर, अपनी महबबत को भी इस आग में डाल कर, जैसे इसने खुद को एक खाली जजबाद से आरी रूह में मनतकिल किया था एक वादा किया था, कभी हाशिर को याद ना करने का, एक वादा किया था, सुर को रंग हराम कर लेगी, एक वादा किया था कि महबबत से नफरत करेगी, और ये वादा एक साल से निभाती आ रही थी लेकिन कुछ वादे ऐसे होते हैं जो निभाई नहीं जाते वो दिन और आज का दिन मुंताह सुल्टान ने अपने लबों को गुलाबी रंग से नहीं लंगा था जो चीज जो रंग सबसे ज़्यादा पसंद था आज इन सब चीजों से नफरत निभा रही थी ना जाने ये इसका हाशर से इन्तिकाम था या फिर खुद को सजा देने का अंदास बहरेहाल जो भी था मुंताह सुल्टान ने रंग खुश भूख खुशिया सब कुछ अपने उपए हराम कर ली थी अमी आएं बैठे दूद का गिलाद साइट पर रखकर इसने हाथ पकड़कर जूबिया वेगम को अपने खरीब बिढ़ाया बाबा ने दवाई खाई हाथ थावे इसने नजरे जुकाय पुछा जूबिया वेगम की आँखों में नमी चमकी एक साल के पूरे अर्से में वो बहुत कम अपनी मा के कमरे में गई थी सुल्तान अली मुंतहा की बरबादी का सद्मा लेकर बिस्तर से ऐसे लगे के उठी नहीं पाए आफाग मारिया वजाहर तो साथ थे लेकिन मुंतहा जानती थी इनके दर्मियान महबत खतम हो चुकी है इन सबका कुसूरवार वो खुद को समझती थी हाँ इन्हें दवा दे आई हूँ मुंतहा को जवाब दे कर उन्होंने गिलास मुंतहा के जानिब बढ़ाया दरसल मैं तुम से एक बात करना चाह रही थी जूबिया विगम की बात पर वो सारा मामला समझ गई अमी मैं चानती हूँ कि आप क्या चाह रही है और मेरा जवाब भी आप अच्छे से जानती है सपार्ट अंदाज में कहकर उगिलास को टेबल पर पटक के फिड़की के पास जा खड़ी हुई बेटा एक बार सुन तो लो मैं तुम्हारे भले के लिए ही चाहती हूँ बेटा वो जा चुका है तुम भी आगे बढ़ जाओ मेरे बच्चा अमी आपको लगता है कि मैं उस शक्स के लिए खुद को रोग लगा बठी हूँ नहीं अमी वो कौन था क्या था मेरा इससे रिष्टा क्या था मैं सब भूल चुकी हूँ याद है तो बस इतना कि मुन्ताह सुल्तान उज़ड कर अब दोबारा बसना नहीं चाहती तन्जिया अंदाज में कहकर गोया इसने खुद का मजाग बनाया जूबिया बेगम की आँखों से नमी चलकी बेटी की हालत रोज दिल के कई टुकडे कर देती लेकिन उमीद का दावन उन्होंने भी नहीं छोड़ा हर रोज एक आस एक उमीद पर जिन्दा थी कि कभी न कभी मुन्ताह सुल्तान का दिल बदले का लेकिन शायद इसके दिल में भी भी महबत की चिंगारी बाकी थी जो कब शोला बन जाए मुन्ताह को भी नहीं पता था मार की तो बस एक दुआ थी कि कभी न कभी तो वो अपनी जिन्दगी में इन रंगों को वापस लाएं पहले जैसी जिन्दगी से भरपूर मुन्ताही नहीं मिले लेकिन शायद वो वक्त अब कभी लौट कर नहीं आना चाहता था सुसकते दिल के साथ वो कमरे से निकलती चली गई किलकी से चान को तकती वो शायद सब बुनाने की कोशश में मगन थी दिल के किसी कोने में अब भी शायद हाशिर की पुकार बाकी थी इस पुकार को नजर अंदास करते एक साल बीच चुका था जितना हुए इस पुकार को नजर अंदास करना चाहती थी वो पुकार उतनी ही शिद्दत इख्तियार कर जाती महबूब बेरहम भी हो तो माशुक का दिल सदा उसी की तमना करता है ऐसा ही मामला मुंताह सुल्टान के साथ था जिन्दगी से तो जा चुका था लेकिन दिल के कौने में से सकती तड़पती महबत अब भी मौजूद थी ओ नहीं मेरा मगर इससे महबत है तो है ये अगर रस्मों रिवाजों से बगावत है तो है सच को मैंने सच कहा जब सच कह दिया तो कह दिया अब जमाने की नजर में ये हिमाकत है तो है कब कहा कि वो मिल जाए मुझे और मैं उसे गयर नहों जाए वो इतनी हसरत है तो है जल गया परवाना तो क्या खता है शमा की रात भर जलना इसकी किस्मत है तो है दोस्त बनकर वो दुश्मन सताता है मुझे फिर भी इस जालिम पर मरना फितरत है तो है महबत है तो है वो नहीं मेरा मगर इससे महबत है तो है मुंतहा ने खाना खाया और बाकी सब कैसे है कोट के बटन खोल कर इसने आईने से अपने पीछे मौजूद मारिया को देखा जो इसी के इंतिजार में थी कि कोट उसे दे और वो उसे अलमारी में हैंग करे जी खा लिया दो लबजी जवाब देकर वो को ठेन करने के लिए अलमारी की जानिब बढ़ गई आप खाना खाएंगे आज दो दिन बाद वो वापस घराया था मारिया की प्यासी नजर अब बस इसी को देखने में गुम थी नहीं बस काफी ये एक लबजी जवाब देकर वो बैट की जानिब पर गया मारिया का दिली अगदम बुझा लेकिन दिल में एक हसरत ही थी कि प्यार भरी ना सही आम नजर ही वो इस पर डाले लेकिन आफाक सुल्तान की नजरों का महवर अब बदल चुका था या तो महवत को खतम कर दिया था या फिर उसे कहीं चुपा दिया था एक साल से वो इस कमरे में अजनबी की तरह जिंदगी गुजार रहे थे महरम रिश्टा होने के बावजुद भी वो दोनों नदी के दो किनारों जैसे थे उसे आज भी वोधी नियाद था जब आफाक ने अचानक फैसला किया था आगाचान मैं एक फैसला करना चाहता हूँ और किसी को यह हक नहीं कि मुझे मेरे फैसले से रोके दो टोक अंदाज में कहकर इसने मारिया की जान हलक में अटकाई बे साफता इसके नजर आस्मान की जानी बुठी थी और दिल से एक दूआ शुद्दत से निकली थी के मेरी जिन्दगी बरबाद होने से बचा ले जान तो फिर्दोस बेगम की भी हलक में अटकी थी आप क्या कहिना चाह रहे हैं जरा तफसील से आगाह करें अगाचान अपनी जगे से एकदम खड़े हुए दिल इनका भी किसी अनोनी के एहसास से धरका लेकिन दिल की हालत पर काबू पाया उन्होंने सपाट अंदाज में पुछा मैं मारिया की रुकसती चाहता हूँ और एक हफ़ते के अंदर अंदर ये अगदम जैसे सब की सांस बहाल हुई और फिर दोस बेगम की आंखे बेसाफता नम हुई आपाग में ये सब कहकर गोया उन्हें ऐसे एहसान की नीचे दबाया जिसका बडला वो टाहकर भी ना दे पाती हाट जोड़कर उन्होंने खड़े खड़े इस रब का शुकर अदा किया हमें कोई अतिराज नहीं बाकि सल्मान ऑली जानते हैं फैसले का एक्तियार उन्होंने सल्मान अली को सूपा मुझे कोई अतिराज नहीं है आगाजान मुझे आपका हर फैसला मनजोर है आफाक की जानब एक नज़र डाल कर उन्होंने आगाजान को अपनी राएسे आगाँ किया ठीक है एक हफ़ते के अंदर-अंदर तैयारी मुकमल करे सादगी से रुखसती होगी अगाजान ने फैसला सुना कर सब को तैयारी का हुकम दिया और यू एक हफ़ते के अंदर-अंदर वाफाक के कमरे में उसकी बीवी बन कर आ गई अर्मानों की वो रात मारिया के लिए आम रात से बढ़कर साबित हुई अर्मान तो वो मुन्ताह की बरबादी के बाद ही खतम कर चुकी थी जानती थी महबत अब इसकी किसमत में भी नहीं होगी मैं तुम्हे कभी तुम्हारे भाई की खुदगर्जी का ताना नहीं दूँगा क्योंके उन सब में तुम्हारा कोई कसूर नहीं इसका अमल उसके साथ मेरी एक बात सुन लो मैं तुम्हें अपनी जिन्दगी में तो ले आया हूँ लेकिन खुदा का वास्ता मुझसे कभी अपना हक मत मांगना क्योंके मेरी खुशी का तालुक अब मेरी बहन की जिन्दगी से चुड़ चुका है जिस दिन मेरी बहन आबाद हुई उस दिन तुमसे भी तालुक बना लूँगा जानता हूँ ऐसे कहे कर मैं खुदगर्जी का मज़ारा कर रहा हूँ लेकिन मेरा जमीर कभी यह गवारा नहीं करेगा कि मैं अपनी बहन की बरवादी पर पाउ रख कर अपनी जिन्दगी आबाद कर लू बाएं हाथ की तीसरी उंगली में महबत की निशानी डाल कर वो चेंज करने ड्रेसिंग रूम के जानी बढ़ गया आफा की बढ़ाई ने उसे नजर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा हक मांगना तदूर की बात और तमाम उमर उसके कदमों में बैटकर गुजार देती तो भी बहुत कम था कमसकम वहाशिर जैसा खुदगर से थाबित नहीं हुआ महबत ना सही लेकिन इज़त पर इसने कोई आच्छ नहीं आने दी घरवालों के सामने इसने अपनी अज़्दवाजी जिन्दगी कभी भी जाहर नहीं होने दी और ये मारिया के लिए बहुत फखर की बात थी कमसकम सर्याम जलालत इसके हिस्से में नहीं आई थी वो दिन और आज का दिन मारिया ने खुद को इस घर के लिए वक्फ कर दिया मुन्तहा की सची खुशी की दुआ बिला नागा इसके एहन और पहले अमोर में शामिल हो चुकी थी क्या शाइना पार्टी से वावपस आ गई रिलेक्सिंग चेया पर बैठी उन्होंने सामने खड़ी नौकरानी से इस तफसार किया जी नहीं बिबी जी अभी नहीं आई और वो कह रही थी रात को आएगी दस तो बच गये हैं और कितनी रात को आएगी तीखे चतून लिये वो नौकरानी के चानिब मुड़ी बीजी बीजी मुझे क्या पता इसका बाप आ गया न तो मुझे ही सुनाएगा तीरे से मनमना कर उन्होंने गेट के जानिब देखा खेर तुम जाओ और एक कब स्ट्रॉंग सी कॉफी बना कर लाओ इन टेंशन्स ने तो मेरे सर में दरद कर दिया है उंगली और उंगोठे की मदद से सर दबाती उन्होंने नौकरानी को वहां से भेजा हाशिर के जाने के अगले दिन ही वो भी वापस आ गई थी घराते ही उन्होंने शुकर का कलमा अदा किया कि कमस कम हाशिर نے अपनी जुबान इनके खिलाव नहीं खुली अपने गुनह और हाशिर के दिमाग में भरे खनास को वो अच्छे से समझती थी इसनले दोबारा हाशिर के फिलेट में जाने की उम्मत नहीं की कुछ हाशिर भी वो फिलेट छोड़कर न जाने कहां जा चुका था कोई मसलивает होती है और शायद इसमें भी कोई मसलعت छुपी थी अगाजान वो नहीं मानती मैं क्या करू अगाजान किस के पाओं किस के पास अकर किस से फरियाद करू इसके तकलीव मुझसे देखी नहीं जाती वो छुप है लेकिन इसका दिल रोता है अगाजान इसके चहरे पर मध्धम मस्कुराइट तो अब भी है लेकिन इसकी आँखे वीरान है अगाजान अगाजान मेरी बैटी की खुशियां ला दे मैं आपके आगे हाँ जोड़ती हूँ मेरी बच्ची मुझे लोटा दे मेरी मुंतहा ले आया अगाजान मुंत मुंतहा की जिन्दगी में भी उसका सबर इनाम लाएगा उमीद का दामन नहीं छोड़ना जिन्दगी की तरफ भी वो जरूर आएगी लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आएगी बस अपने आसो अपनी तकलीफ इससे चुपानी होगी मुंतहा को इस वक्त बाहर की खुली फिजा क जरूरत है अगर वो बच्ची घर में रही तब घुट घुट कर जिन्दगी से नाता तोड़ बैठेगी आप परेशान नहों जब तक हम जिन्दा है कोई मेरी बच्ची की हमत नहीं तोड़ पाएगा मुंतहा बेटी की जिन्दगी को रंगों से दोबारा भरना अब हमारा काम है खर आफा का जो आपस आया है कल उसे कहोगा कि मुंतहा को बाहर गुमा लाए घर से बाहर जाकर शायद वो कुछ बहतर महसूस करे अपने सारे शौक तो मार चुकी है और इन शौक आदात पर वापस लाना मुश्किल तो है लेकिन ना मुम्किन नहीं है कल आफा क मारि बेटी भी बोखलाई बोखलाई रहती है कुछ इनको भी सुकून बना लम्ह महसर होगा अब आपने परेशान बिलकुल नहीं होना और सुल्तान अली को भी कहे हिम्मत करे हम उनसे ज्यादा बुड़े होकर चलते फिरते हैं और वो है कि बिस्तर संभाल कर लेटे हैं अभी अगर इन्हें दूसरी शादी का कहे दिया ना तो देखना कैसे चलने फिरने लगेंगे बलके दोरने ही लगेंगे आखरी बात पुर मज़ा अंदाज में कहकर वो जूबिया बेगम के रोते चेहरे पर मुस्क्राहट का मौजित बन गए नाइट गाउन में मलबूस जवेर इसने बात अदूरी छोड़ी और पट से आंखे खोली तौबा शिकन अगड़ाई लेकर इसने बाकी की नीन भगाई वन्ना क्या जवेरिया घर पर ही होती हो तो क्या नीने पूरी नहीं होती अब रोचका कर इसने जवेरिया की जानिब देखा नहीं हाशिर ऐसी तो कोई बात नहीं है बस जब आप चले जाते हैं तो लगता है मेरी नीन सुकून सब साथ ले जाते हैं मीठी नजरों से हाशिर की जानिब देखकर इसने लब का कोना दबाया खेर बाते छोड़ो इस वक्ट मुझे देर हो रही है इस लमाब बात पहुशने में कहीं देर ना हो जा फिर आपका ड्रेस भी निकालती हूँ बैटस उतर कर गाउन की डोलिया कसे वालमारी से सुर्क स्टालिश रॉक निकाल कर वाश्रूम के जानिब बढ़ गई सुर्क रंग पर नजर पढ़ते ही मुंतह स्ल्तान का लाल हुजावी चहरा नजरों के सामने घूम गया हर रोज किसी ना किसी बहाने मुंतह स्ल्तान का अक्स हाशिर को ऐसी याद दे जाता कि सारा दिन इस अक्स को महसूस करते बेचैनी की नजर हो जाता और आज भी ऐसा ही हुआ था क्या भी वो सच्टी होगी बेसाक्ता ख्याल जहन में कोछ छूग गया इसने फौराँ अपने ख्याल की रफी की ये क्या सोच रहा हूं मैं दिल अद्दम बेचैन हुआ ऐसा ख्याल उसे पहली मर्तबा आया था और अपने ख्याल को छटकना शायद इस बार मजीद मुश्किल हो गया था आगाजान आपने बुलाया बलेक शलवार सूट में मलबूस निखराऊ सा आफाग कमरे में दाकिल हुआ और आगाजान के आगे सर जुका इस तफसार किया पुर शफकत हाथ सर पर फिर कर उन्होंने आफाग को बैट में करशारा किया बैठो हमें आप से जरूरी बात करनी है सर जुका है और चेयर पर दरास हुआ जी आगाजान हुकम करें क्या हुआ है हुआ तो कुछ नहीं लेकिन क्या आपने मारिया के साथ अपना रोवया देखा है मारिया के जिकर पर आफाग करम बेसाखता फिका पड़ा सहन में बस एक ही दिन एक ही खयाल आया कि कहीं मारिया ने कुछ पता ना दिया हो मारिया मारिया बेटी के बारे में गलत सोचने की जुरत नहीं है हमें सब नजर आता है अगाजान ने जैसे इसकी सोच पर पढ़ ली थी एक साल से उपर का अरसा हो गया है और आपने इने कहीं लेकर नहीं गए इनका भी तो खुशियों पर हक है और आप जानते बुचते इनका हक मार रहे हैं करें आप इन्हें और मुनतहा को घुमाने लेकर जाएं इस बहानी मुनतहा बेटी का भी दिल बहल जाएगा और मारिया बेटी को भी खुशी होगी उमीद करता हूँ आप इमकान नहीं करेंगे अगाजान ने मना करने का जवाज आफाग के पास बाकी ही नहीं रहने दिया था जी अगाजान मिले जाओंगा मार्या मुंताह के तालुक में इसक्वारी के लिए शायद इससे अच्छा कोई मौका नहीं है आफाग ने भी समझधारी का मुझाहरा किए अगाजान की बात को माना था हम जानते हैं कि आप हमारी बात कभी नहीं टालते और काफी असा हो गया है आपने हमें अपनी हाथ का कुछ इस्पेशल नहीं खिलाया क्या बीवी की हाथ का खाना ज्यादा पसंद है या फिर आप बहुत बड़े हो गए हैं कि आपको किचन में जाना अपनी तोहिन लगती है जब आप कुछ स्पेशल नहीं बनाते अगाजान ने मस्मी संजित की से आफाक की जाने देख कर कहा मद्दा मुस्कुराहट आफाक के चहरे पर नमुदार हुई ऐसा कुछ नहीं है अगाजान बस मसरूफियात जिन्दगी हाँ जानता हूँ आपकी मसरूफियात लेकिन मुन्तहा बेटी को जिन्दगी की तरफ लाने के लिए हमें आप खुद समालना होगा अपने आपको इस बच्ची की हजी भी हमें लोटानी होगी और एहम बात सल्मान अली और फिर्दोस बहु का हाशिर की की गई हरकत में कोई कसूर नहीं है तो आप इन्हें किस बात की सजा दे रहे हैं हाशिर के जिकर पर आफाक का टहरा एक्दम सपाथ हुआ हम जानते हैं कि ये आप के लिए कठिन है पर मारिया बेटी की खातिर आपको सोचना होगा एक घर में होने के बाद जूद वो अपनी माँ के पास नहीं जाती इनके पास कुछ देर नहीं डुक सकती ये कैसा ना इनसाफ है हमने आपकी परवर्श ऐसी तो नहीं की कि आप भी हमारा दिल दुखाएं या फिर खुदगर्जी का मुझाहरा करें अगाजान कोशिश करूँगा कि अपना दिल नर्म कर सको अभी मेरे लिए ये करना शायब बहुत मुश्किल है लेकिन मैं कोशिश करूँगा जिस दिन मेरी बहन की जिन्दगी आबाद हुई समझिए सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन इससे पहले मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता कोशिश से कामयाबी मुम्किन है ये तो आप भी जानते हैं लेकिन प्लीज आप मुझसे कोई तौका मत रखिए क्योंकि जब कोई तौकात और मान को तोड़ता है तो बहुत तकलीफ होती है अगजान के लब जैसे खामोश हो गए इन्शाल्ला कल ही मैं मुन्तहर मारिया दोनों को ले जाओंगा अभी के लिए इजाज़त दे अगजान के जुर्य जदा हाथ पर हाथ रखता वो कमरे से निकल गया दिल की हालत आज भी फिर बेचैन थी रात का आखरी पहट था लेकि नीन आँखों से कोसूर दूर थी नाजाने की वाज फिर दिल ने शिदत से उस महाजबीन की तलब की थी अपनी हालत कभी कभी उसे समच से बाहर लगती बालकने में खड़ा सिग्रेट और सिग्रेट फुंकता वो बस मौल की मनजर को जहन में घुमा रहा था क्या दोबारा एक नजर का दिदार नसीब नहीं होगा क्या दोबारा इसकी सेया आँखे मुझे नजर नहीं आएगी क्या मेरी तल्ब सची नहीं है दिल अज़ीब और गरीब सवाल करता उसे उलज़ा रहा था और वो मजबूत आज़ाब का मालिक शक्स खुद को उलजने दे रहा था अपनी तीस साला जिंदगी में ये टीन एज़ वाली हरकते इसने कभी कलती से भी नहीं की थी लेकिन इस एक साल में लग रहा था कि जैसे जिन्दगी इस उमर में ऐसी उट पटांग हरकात ना करने का बदला ले रही है और तमाम बचकाना हरकात में अपना फर्स असलो भी निभाया था गनी मुचो तले मौजूद लबों में दवी सिगरेट इसकी उलजन की गवाँ थी आज ये दो अलग ऐसासाथ क्यूं कर रुजागा है जैसे आप पास आकर फिर से दूर जाने वाली है एक तरफ आपका मिलने का यकीन भी है और दूसरी जानिब आपका दोबारा खो जाने का अंदेशा भी दिल आज ये फर्याद क्यूं कर रहा है कि एक मरतबह फिर इसी जगे आपको तलाशा जाए कि एक कोई इशारा है या फिर अपनी रहा से भटकाने का जरिया सिगरेट को पैरो तले मसल कर इसने सेया कमीज के सामने वाले बटन खोल कर गुटी भी सांस बहाल की सीना मसल था वो अपने अंदर की बेचैनी को कम कर रहा था जो शायद आज की रात मुम्किन नहीं था लेपटॉप को सामने रखे वो ट्राउजर शर्ट में मलबूस बालों को माथे पर बिखराए खलकी सेया दाड़ी में माथे बर डाले हूँचों के नीचे मौजूद या खुती लब मेंचे वो अहम फाइल देखने में मसरूफ था मारिया को कमरे में आता देखकर एक नजर इसकी जानी डाले वो दोबारा लेपटॉप के जानी मुतवज़े हुआ मारिया ने भी एक नजर आफाग पर डालकर पलके जुकाई मामूर के मताबिक ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी होकर हाथ में मौजूद चूडियों को साइड ड्रॉर में रखा और लबो पर मौजूद लिपस्टिक को वाइप से रगर कर वो बैट पर एक चानी बाकर ले थी अपने नाम की सुहागन होने का भर्म इसने आज तक इतने अच्छे से कायम रखा था कि किसी को इनके अज़्दवाजी मामलात की खबर ना हो पाई थी लेकिन दुनिया वाले भी चेल की निगाह रखते हैं नजाने कैसे वो इनसान के अंदर तक का हाल जान चाते है ऐसे ही तुबा बेगम की नज़र थी जए माँ पहले ही वो जैसे सब जान चुकी थी लेकिन दाद तर्व थी मारिया के तुबा बेगम को इस सच को सच मानने दिया हो अपनी माँ को आज तक इस सच की ख़बर नहीं होने दी थी तो तूबा वेगम से तो बहुत दूर का तालुक था खाली जहन के साथ इसने अभी आँखे मुंदी ही थी कि आफाग के मुझे अपना नाम सुनकर जैसे दिन तेज़ी से धरका और पूरे वजूद को जैसे समात में तबदील किया एक जम तो मारिया को अपनी समात पर धोका महसूस हुआ लेकिन आफाग की दूसरी पुकार ने दिन पर सच की महल लगाई लेपटॉप साइड पर रखकर इसने मारिया को पुकारा जी क्या हुआ जटके से उटकर वो आफाग की जानी बुड़ी आफाग में हैरस उसकी बुखलाट मुलाइजा की क्या हुआ नाम से ही बुलाया है जितना घबरा गई हो अब रुटका कर इसने सवाल किया मारिया उसे क्या बताती के इस पुकार के लिए इसने कितना इंतीजार किया है आज जब पुकारा था तो क्या वो बुखलाती भी ना नहीं ऐसा कुछ नहीं है आप बताएं क्या कह रहे थे एंगलिया चटकाते इसने सवाल किया हाँ वो मैं कह रहा था कि बेसाखता, बालों में हाथ फिरकस ने बात अधुरी छोड़ दी, आफाग को भी जैसे उसे कुछ कहना आज कठिन लग रहा था, जी मारिया ने दोबारा आफाग की जानिद देखा, कल रेडी रहना, तुम मैं और मुंधा शॉपिंग के लिए जाएंगे, एक सांस में कहकर खामोश हुआ, और मारिया ने हैरांगी से आफाग के जानिद देखा, के एक साल बाद आफाग को एक खयार क्यूं कराया, लेकिन सवाल करने का हक शायद इसके पास महफूस नहीं था, आफाग की नजर भी इसकी जानिद थी, इसकी उत्ती गिरती पलकों को देखता हो लेकों की गिरती उत्ती, चलमन जैसे दिल को धरकाने की वज़े बन रही थी, हलाल रिष्टे की महबत ने एकदम सर उठाया, लेकिन हाशिर की महबेहन होने का खताब दिल को रोख भी रहा था, तुम कुछ बो, बोली नहीं, क्या जाना नहीं चाहती, आफाग ने सवाल द ना करने पर दिल की हलत वीरान हुई, इसकी पुष्ट को घूरता हो जैसे खैलाद की मावराई दुनिया में गुम हुआ, आफाग को इसका मासूम चहरा आज नजर भटकाने पर मजबूर कर रहा था, दिल में नए जजबात सर उठा रहे थे, यह अगजान की बातों का अस जानिब करवट लेकर इसने बालों से धकी कमर पर नजर ठिकाई, बिखरी रेश्मी जया जुल्फें एक दम उसे अपनी जानी बुलाती महसूस हुई, दिल की मनमानी मजीद वड़ी, के एक बार इन जुल्फों को छूकर इनकी मुलायमत को महसूस करें, गैर इरादी तोर पर हाथ बालों की जानी बढ़ा लेकिन हवा में ही रुका, हाँ, और ना की कश्मकश में उंचा हाथ वो हवा में ही मौलिक रह गया, करवट के बर लेटी मारिया को भी आज कुछ अलग महसूस हो रहा था, जैसे किसी की खुमार में लिट्टी नजरे इसकी पुष्ट पर जमी है, आँखे सक्ती से मेचे वो इन नजरों के हटने की मतमनी थी, अपने दिल की हालत पर काबू पाता, इसके हाथ पहलों में गिराया, लेकिन ना जाने आज दिल की जिद हो गई थी, कि गुस्तागी होकर रहेगी, दिल में जिद बान ली थी, कि आज इन बानलों की घ कैद कर गया, मारिया हलकी से चीख के साथ इसके बाजों में कैद हुई, सीने पर हाथ रखकर इसने उसे दूर हटाना चाहा, लेकिन आफाग की सक्त गिरफ्त ने कोशिश नाकाम बनाई, बालों में मूँ छुपाता, बिना कुछ बोले, वो मारिया के दिल की ढढ़कर बढ पर सकून नीन सो चुका था, इसकी सांसों की गरमाहट, इसके वजोद से उटती कलों की पूर मध्धम खुश्भू, मारिया की पसंदीदा तमाम तर इत्र को मात दे गई, सांसों को गिंती वो दासी, शायद आज जाक कर अपनी महबत की मिसाल कायम करने वाली थी, नीन कु में अब भी सिम्टी हुई इसके हिसार में कायद थी, नीन में भी इसकी गिरफ्त नहीं टूटी, एक तरह से मारिया को वो डर की सुरत ही लगा कि कहीं इसका दूर चाना आफाक को बेचैन ना कर दे, शायद इसलिए टंग कुफल में कायद किये वो सो रहा था, एक करवट क आवाज में पुकारा, आफाक की आँख धीरे से इसकी पुकार पर खुली और अपने इतने नज़्दीग देखकर इसने एकदम गिरफ्त डीली की और एक जटकेसों से खुद से दूर धकेल दिया, दूसरी चानी से उठकर रुख मोड कर बैठा, मारिया इसकी जल्द पर हैरत जदा हुई, यक टक उसे देखे गई, एक मकतबा तो उसको भी समझ में नहीं आया कि गोया आफाक ने उसे तेजी से दूर क्यों धकेला, आइम सौरी, नजाने कैसे, वो बालो पर हाथ फेरकर इसने बात अधूरी छोड़ी, दिल की आवारगी पर उसे शदीद प गरता वो ट्राउजर और वेस्ट में बाहर आया, नेवी बुलू जीन्स के साथ वाइट शर्ट मोजे और उमाल बैट पर एक चानित तर्टीब से रखे मारिया शाय कमरे से जा चुकी थी, शर्ट चेंज कियो मुड़ा जब मारिया दोबारा कमरे में दाखिल हुई, नाश ओके, बालों को बरश से सेट करके इसने हुकम नामा चारी किया, जी ठीक है, मारिया ने भी दो लबजी जवाब देकर उंगलिया चटकाई, मक्सूस कलोन को अपने उपर बेदरीक चिड़क कर वो नाश्टे की जानित मतवज्य हुआ, मारिया वापत जाने के लिए पाक की आवाज में कदम रोके, आज आओ, नाश्टा कर लो, पेदर पे जटके, क्या होते हैं, मारिया को आज अंताजा हो रहा था, एक दम और पीछे मुड़ी और आफाक के जानित देखा, जो कौफी कमक मुझ से लगाए नाश्टे के जानित भी मतवज्य था, जैसे इस खबूल थी, बकौर मारिया के, फिकर और हमदर्दी का अगास ही महबत का पहला तकाजा है, किस सोच में डूप गई हो, अब रूच का कर इसने मारिया की जानित देखा, किसी सोच में नहीं, आप करें, मैं नीचे सब के साथ करूँगी, ओके, पर जरूर कर लेना, पर अभ की कमक टेबल पर रखी दर्वाजे की जानिब बढ़ा, इससे पहले बहार निकलता, कुछ सोच कर वो पीछे मुड़ा, नेवी बलू, लॉंग फ्रॉंग पहन लेना, चन्द लबजों में अपनी खौइश का इसार किये, वो कमरे से निकलता चला गया, इसके हुकम पर मारि की खौइश पर इमान लाए, वो अलमारी के जानिब बढ़ गई, आज पूर पूर सजकर वो अपने महबुग की खुशी का इहतराम करने वाली थी, या आप मेरे कपड़े क्यों अलमारी से निकल रही है, कमरे में दाखिल होते ही, इसकी नजर जूबिय बेगम पर पड़ी जो सामने मौजूद अलमारी में मुंतहा के कपड़े निकाल कर बैट पर धेर कर रही थी, सया और सफेद के अलावा इन कपड़ में कोई दूसरा रंग मौजूद ही नहीं था, मुंतहा की बात को नजर अंदाज किये वो दो बारा इने काम में मगन हुई, आमी में कुछ प कपड़े निकाल रही हूं, लेकिन यहां तो सया और सफेद के अलावा कुछ मौजूद नहीं है, जूबिया बेगम का जवाब सुनकर मुंतहा कर चेहरा एकड़े से सुर्ख हुआ, यह आप क्या कह रही है, और मैं क्यों इनके साथ जाओंगी, और जानती भी है कि मैं सया और सफेद के अलावा कुछ नहीं पहनती, तो इस सवाल की कोई वज़े नहीं ही बनती, दो टोक अंदाज में कहकर पागे बढ़कर कपड़े दोबारा इल्मारी में सैट करने लगी, क्यों, क्यों वज़े नहीं बनती, और आफाक और मारिया के साथ तुम जाओगी, और ज तक है, और मैंने कहा कि तुम जाओगी, अपने भाई के साथ जा रही हो, जूबिया बेगम की जिद्ने मुन्तहा को मजीद गुस्ता दिलाया, क्या चाहती है आपके इस दुनिया से भी चली जाओं, जूबिया बेगम की जैसे जान हलक में अटकी, क्या बगवास कर रही हो शरम नहीं आती मा के आगे जुबान चलाते हुए, आगे बढ़कर उन्हें बावजों से जगर कर इसका रुक अपनी जानी मोड़ा, क्यों कर रही हो ऐसा, क्या ऐसे ही सारी जिन्दगी गुसारोगी, क्यों इस चार दिवारी में बन होकर रह गई हो, बस कर दो मेरा कुछी इज़र भी खतम होकर रह जाए, इसने क्यों किया मेरे साथ ऐसा, क्या कसूर था मेरा, एक मरतबा तो मुझे मेरी कलती बताता, कई मू दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा, इतना गंदा इल्जाम लगा कर इसने मुझे मेरी ही नजरों में गिरा दिया, रोते कुरला अम्मी और कितना सबर करूं, नहीं रहा मुझे में सबर बाफी, मुझे नहीं चाहिए ये बद सुकून जिन्दगी, मर जाना चाहती हूँ मैं, दुनिया वालों की नजरे सुई की तरह चुपकर मेरे वजूट को छलनी करती है, क्यों अम्मी, मैं ही क्यूं, मेरे साथ ही क् कभी किसी का कभी बुरा नहीं चाहा, लेकिन बदले में मेरे साथ ही बुरा हुआ, क्यों हुआ अम्मी, जियानी अंदास में चिलाती हूँ, फूट फूट कर रोई, जूबिया बेगम ने नीचे बैठकर उसे अपने सीने में भेचा, खुलकर रोती हूँ, वो शायद अप पसंदीदा बंदों को ही आजमाता है, और अल्ला की आजमाईश पर पूरा उतरने वाला इनाम का हगदार होता है, तो क्या अल्ला के पसंदीदा बंदों में शामिल नहीं होना चाहती तुम, जूबिया बेगम ने पल भर में जैसे इसके सारे शिक्वे खतम किये, मुन्तह ये एक मीठी लहर मुन्तहा को अपने वजूद में महसूस हुई, अब उठो जल्दी से, आगाचान का हुकम है, और जानती होना क्यों तुम्हारे बगर खाना तो दूर, सांस भी नहीं लेते, अब इनके हुकम की हदोली करके क्या इनको तक्लीप दोगी, सवाल ये अंदा जाती थी जान अपनी, इसका जाना भी हमने अपनी आँखों से देखा है, गारी में बैठा हो मारिया और मुन्तहा के इंतजार में था, आगाचान की बाते इसके दिल पर नक्ष होकर रहे गए थी, अपने तालुक को सोचता हो उलचा था, और जमीर ने भी जैसे उसे मलाम कर दी, लेकिन अपनी हरकत पर खजर सहुआ, मारिया की मासुमियन, फर्मा बर्दारी और वफाशारी, तो इसका दिल बहुत पहले जीच चुकी थी, लेकिन मुन्तहा की बर्बादी उसे आगे बढ़ने से रोक देती, लेकिन कल की आगाचान की बाते नक्ष होकर है गई थ जब मारिया नेवी बिलू फ्रॉक में थलका सा डुपटा, सर पर सजाए, पैरों में खुसा पहने, चहरे को मसनुई हुसन से मद्धम सा लब्रेस किये, शिशे में से आती ही नजर आई, आफा की नज़र इस पर ऐसी टी की के हट ही न सकाई, होश तो तबाया जब शिशा नौक करके इसने नर्वाजा खुलने का इशारा किया, इसके चहरे से नजर हटा कर इसने आटोमेटिक लॉक उपन किया, मारिया फरंट सीट पर सवार होती ही रुप मोर गई, मुन्ता कहा है, आफाक ने सवाल तराशा कि कमस कम एक मरतबा तो इसकी जानिद देखे, आ रही आफाक के माते पर बल नुमाया हुए, जितना वो तबज्जे चाह रहा था, इतना ही वो उसे इग्नोर कर रही थी, सामने देखो, एकदम आफाक में उसे कहा, होंक जदा अंदाज में इसने आफाक की जानिद देखा, जिसके माते पर बल नुमाया थे, आफाक को यग गोन सकूर महसूस हुआ, दिल पर थंडी फुवार पढ़ती महसूस हुई, अपनी हालत पर काबू पाता, इसने दोबारा सक्ती से कहा, जब तक मैं ना कहूं, नजर नहीं जुकानी, और बिलकुल नहीं जुकानी, इसके अनों के हुकम पर मारिया रुहा सी हुई, जि जी, और ह हाँ, गुजारिश समझ दो या हुकम, तुमने मुन्तहा की तवज़ बटानी है, इसके सामने नॉर्मल बहेव करो, एक और हुकम साधिर हुआ, आगे कभी मैंने खबर होने दी, बे साक्ता जुबान फिसली, हापाक इसके जवाब पर खामोश होकर रह गया, मजीद कुछ क कमरे में दाख चिली, जी जा रही हूँ, सपार्ट अंदास के संग कहा, जानता हूँ, बेटा आप जाना नहीं चाहती, लेकिन अपने आगाजान की बात तो कमसका मान ही सकती है, आगाजान ने डारिक्ट इसके कमजोरी पर वार किया, जी, आप ही की बात मान कर जा रही हू लेकिन अम्मी को समझा दे, मेरे साथ जबरदस्ती ना करे, वरना आप जानते हैं, मैं क्या करूंगी, अपनी जिद भी इसने आगाजान के गोश गिजार कर दी, अच्छा ठीक है, अभी जाओ, हम बहु बेगम को समझा देगे, आगाजान मजीद बहस करके, इसके जिद को रखा था, आफाक मॉल चलते हैं, कुछ शॉपिंग भी हो जाएगी, और मुवी का प्रोग्राम भी बन जाएगा, शीशे से एक नजर मुंतहा के सपाट चहरे पर डाल कर इसने आफाक को इशारा दे कर कहा, हाँ, ये बेस्ट आइडिया है, क्यों मुंतहा, मारिया ठीक कह ये ना, आफाक ने मुंतहा से कहा, लेकिन शायद वो किसी और दुनिया में गर्ग थी, मुंतहा, तुमसे पूछ रहे हैं, आफाक ने दो बारा मुंतहा को पुकारा, हाँ, चलो, मुंतहा ने बिना सुने रज़मन्दी दे दी, आफाक ने भी गाड़ी करुख मोड़ा और गाड़ी मौल की जाने बढ़ाई, आफिस में बैठा गाजान एक एहम फाइल देखने में मगन था, जब एक दम दिल बेचैन हुआ, ये गाजान की शफाक, महबत थी, या खुदरत का कोई करिश्मा, जैसे कोई कशिश उसे अपनी जानी बुला रही हो, गाजान का दिल ए गाड़ी की हालत पर हैरान था, जो समलने पर ही नहीं आ रहा था, माते पर पसीना चमका और गाड़ी करो किसने घर की जाने मुड़ा, लेकिन अचानक जैसे दिल में हसरत जागी कि एक बार इसी जगे जाएं, जहां वो परी पेकर मौजूद थी, गेर पर हाथ रखे गाड अले का वाक्या जहन में घुमा, हम यहां क्यों आए हैं, तीखी चतुन लिये, इसने आफाक से पुछा, लोग भूल गई तुमने तो हामी भरी थी, और अब कह रही हो, यहां क्यों आए हैं, मैंने यहां का नहीं कहा था, और मैं नहीं जाओंगी अंदर, वो मैंने कुछ करनी थी, यगदा मारिया ने कहकर बात समा ली, बिना कुछ कहे वो गारी से उतर गई, आफाक ने हिरा से इसका रवया मुलाइजा किया, मारिया भी गारी से उतरी, मैं गारी पार्ग करके आता हूँ, तुम दोनों अंदर जाओ, आफाक ने गारी आगे ही बढ़ाई थी, मंतहा मारिया दोनों अंदर की जानिब बढ़ गई, गाजान भी गारी पार्ग करके मौल के अंदर आया, मुक्तलिफ चीज़ों पर इसकी तवज़े दिलाए, इसने मंतहा का दिल बहलाना चाहा, लेकिन जिनके दिल विरान हो चुके हो, उनकी जिन्दगी में रोशनियों क कोई एहमियत नहीं लेती, मौनतहा वो देखो, वो ड्रेस कितना आउट क्लास लग रहा हैं, बाजों से पकड़ करो मौनतहा को लिए, एक शौप की जानिब बढ़ी, कटी पतंग की तरहा वो खिष्टी चली गई, मारिया का बेट तकलुफाना रवया उसे आज हैरान कर र चलो अब भाबी, मजी सकत बाकी नहीं है, जरा सी मसाफत ने उसे ठका दिया था, ओके चलते हैं, इसका बाजु ठामे वो नीचे की जानिब आई, दूसरी जानिब गाजान मौन में गुमता, जैसे किसी को, कोई नूर को तलाश रहा था, लेकिन लग रहा था, नाकामी ही ह होगी, ठाक हार कर वो मौल से निकलने ही लगा था, जब एक दम कोई लड़की भी बहार निकलने के लिए आगे बढ़ी, और गाजान से टकराई, गाजान के माते पर बल नुमाया हुए, और कुछ कहने के लिए वो इसकी जानिब मुडा, सबर भी कुछ चीज होती है मैडम और शायद मकाबल का चहरा देखकर जैसे जुबान साकित हुई, आखे हैरस से खुली, और दिल पर जैसे ठंडी फुवार पड़ती महसुस हुई, यनि आज गिसमत उसे यहां ले आई थी, सौरी, मुंदाहा ने भी जवाबन सौरी कहकर इसकी जानिब खाली नजरों से दे बिना किसी की परवा कियो यक्टक उसे देख रहा था, कि पल छपकाना भी इसने हराम समझा, इसकी नजर से कोफ्त महसुस करती वो जगे बनाती, बाहर की जानिब बढ़ी, होश तब आया जब वो वहां से निकली, एकदम गाजान को अपने गित अंधेरा महसुस हुआ, त जिनका कोना कोना आज इस रफ का शुकर अदा कर रहा था, आज वो जिन्दगी को हाथ से फिसलने का मौकर नहीं देना चाहता था, गाड़ी का घर तक का पीछा करने का वो ठान चुका था, अपनी मंजिद उसे करीब बहुत करीब महसुस हो रही थी, इतनी जल्दी शॉप जिलन जवाब दिया, मुंतहा, क्या हुआ है, ज्यादा तवियत खराब हो गई थी, आफाक करेजा पिकर से भरपूर था, नहीं, बस दिल घबरा रहा था, और शॉपिंग भी हो गई थी, तो रुकने का जवाज नहीं था, शॉपिंग बैक्स पर एक नजर डाल कर वो बाह है, सपाट अंदाज में जवाब आया, अपने अंदर की हालत चुपाए, वो बजाहर तो सपाट थी, लेकिन दिल तूट तूट कर बिखरा था, इन जगों से इसकी बहुत यादे जुड़ी थी, और इन यादों में हाशिर भी था, जितना वो जालिम को भूलाना चाहती थ इतना वो जहन में हावी हो रहा था, मारिया को और मुझे तो भूक लगी है, तो चलो, हम ही खा लेते हैं, काड़ी करो किसने रेस्टोरेंट के जानी मोड़ा, पीछे मौजूद सया प्राडों में गाजान ने भी गाड़ी करो मोड़ा, आज बेशक सारा दिन बीच जाता, इसने अपनी मन्जिल तक पहुँशने का पका इरादा किया था, अपनी किसमत की खुशबखती पर उसे एक अगदम यकीन नहीं आया था, दुआएं ऐसे भी कुबूल होती हैं, गाजान को अंदाजा नहीं था, सजड़ शुकर अदा करना आज इस पर मकसूद था, मनाकात के मकाबले में इस मरतबा इसके टकराने और देखने पर शदीद रियरक्ट नहीं किया, गाड़ी के चलते ही इसने गाड़ी की स्पीड बढ़ाई, तकरीबन एक घंटे बाद वो किसी गाओं में दाखिल हुए, और गाजान को हैरत का शदीद जटका लगा, क्योंक के बाहर लगी, हमदानी पैलेस की प्लेट को देखकर उसे जैसे कुछ अलग महसूस हुआ, जैसे वो ये नाम सुन चुका है, अपने जहन को जटक कर इस नाम को दहराता, और रास्ते को दहराता, वो बिना किसी की नजर में आए वापस लोट गया, जल्दी आ रहा हूँ आ रंग बेसाखता फिका पड़ा, माते पर बल डाले वो भी उसी के जाने मतवज़ थी, वाह वाह, यहां तो शौपिंग्स की जा रही है, घूमा फिरा जा रहा है, मैं तो सोच रही थी कि इसके जाने के बाद मुनतहा बीबी अपने आप को सुधार लेगी, लेकिन यहां त मेडम के वही चाल चलन है, तंस के तीर बरसा, इसने मुनतहा का सरता पाद तका, जो सादगी में भी एक परी की मानी लग रही थी, और एक शाइना थी, जो संच सवर कर भी आम सी लगती, यह फतूर तुबा वेगम की जलन की वज़े से था, मुनतहा ने इर्दगिर्द इसने सजावट का नाम दे दिया, बाहर गई थी, जुबान जरा से लुर खड़ाई, तुबा वेगम भी लाउंज में किसी की गयर मौजूद्गी का फायदा उठाते वे खूब तंस के तीर चला रही थी, बीबी कुछ शरम करो, तुम्हारे इनी लच्छन की वज़े से मे में बेसाखता एक ही ख्याल आया, कि कुसूरवार सिर्फ औरत को ठहरा जाता है, मर्द अपनी गलती पर अपना गुना, सब औरत के सर पर ठोप कर बयुज्जमा हो जाता है, इसकी आँखों से बहती नमी को हिकारत से देखते वे तुबा बेगम ने मजीद गोहर अफशानी लो, अब मैंने ऐसा क्या कह दिया, जो रो कर नहुसत फैलाना चाह रही हो, बीबी, सच कहा है, अपनी चाल चलन बदल लो, वरना बहुत पश्टा होगी, जहर उगलती जबान मुन्तहा के दिल पर गहरे जखम छोड रही थी, मारिया और आफाग भी लाउंज में दाकी लो मारिया भी फौरान आगे बढ़ी, मुन्तहा तुम जाओ, यह सामान मारिया के कमरे में रख देना, आफाग ने उसे वहां से जाने का इशारा किया, बीखती आँखे लिए वहां से निकल कर अपने कमरे के जानी बढ़ गई, फुपो शाइना नहीं आई, आफाग ने भी इ जवाब पर तूबा बेगम का रंग फीका पड़ा, कहां, किस होटल में, मारिया बताओ ना, अभी तो कुछ देर पहले उसे हमने देखा है, आफाग के शारे को मारिया फौरान समझी, और उसने भी सर असबात महिलाया, जी जी फुपो, अभी चानिस रेस्टरान में अपन की बेहन पर मजीद कीचर उचा ले, मत भूले, कि आप बेटी की मा है, कीचर उचार कर कहीं खुद पर ही न गिर जाए, उमर और रुदे तोनों में बड़ी है, इसलिए लिहास कर गया, वरना जवाब देना मुझे बहुत अच्छे से आता है, सक्ति से कहता वो मारिया का हा बेट्षिट को नोच कर इसने जैसे अपना गुस्सा कम करना चाहा, कहा भी था मुझे नहीं जाना, लेकिन जबरदस्ति करते हैं, हर मामले में अपनी मनवाते हैं, क्यों दुनिया हमें जीने नहीं देती, क्यों हमारी हसी को बरदार्श नहीं कर पाते, चीजों पर अपना जीने ही नहीं देना चाहती, और अक्सर ये अलफास हमारे प्यारे ही इनाम के तोर पर देते हैं, बैट की पाइटी से टेक लगाए बस एक नुकते पर ठहरी, आंसों आंखों से निकल निकल कर कनपटी में जजब हो रहे थे, इसने सोच लिया था, जब तक फुपू नहीं जाएगी, वो कमरे से बहाँ नहीं निकलेगी, मॉम, कहां हैं, घर में दाखिल हो दे, इसने समरीन बेगम के बारे में इस्तिफसार किया, साब जी व अपने कमरे में हैं, खान समा की बात को सुनकर, वो तेज़े से उपर के जानी बढ़ा, और समरीन बेगम के कमरे में पात सुने, दोनों हाथ थाम कर से धीमी मस्कुराहट कि संग कहा, मॉम, वो मिल गई मुझे, नजर जुकाय से कहा, कौन मिल गई, किसके बात कर रहे हो, मॉम, आपको बताया था, जिसका जिकर आप से किया था, क्या, सच, लेकिन कहा, और कैसे मिली, और कैसी है, मॉम इस गले लगाया, मेरे बेटे की लगन सची थी, तब ही वो दोबारा मिली है, जी मॉम, अब आपने देर नहीं करनी, कली आप इनके घर जाएंगी, और शादी ही की बात करेगी, शादी मतलब शादी, कोई दूसरी बात बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, समरीन बेगम का आज गाजान की बेसबरी पर मस्कुराई, इन्शालला, लेकिन अगर उन्होंने इंकार कर दिया, तो समरीन बेगम के सवाल पर गाजान की दिल की धरकान डुक कर चल ली, नो, नेवर मॉम, ऐसा नहीं होना चाहिए, आप मना लीजिए का, हाथ पर दबाव डाल कर इसने गोया फ महाल की, दिल था के सीने से निकल ही जाएगा, खुशी का इहसास इतना गहरा था कि दिल आज भी जूबना चाह रहा था, लेकिन अपनी संजीद्गी और रौपदारी को वो खराब नहीं कर सकता था, सची लगन आखिर रंग ले आई थी, दिल था कि अब भी बेयकिनी में उलच रहा था, अपनी खुशबक्ती पर यकीन उसे शायद मुंतहा कर उबरू देख कर ही आना था, वो परी चहरा आज अनोखी रंग में सामने आया था, सिजदे शुकर गया इस पर वाजब था, वार्डरॉप से सया शलवार सूट ली, उफरेश होने वाश्रूम के जान अमी को बताता हूँ, वो बहुत बेचैन था, किसी अच्छी खबर के लिए, मुबाइल की तलाश में नजर दोड़ा, इसने एदगिर देखा, लेकिन शायद मुबाइल गाड़ी में मौजूद था, वो आपस नीचे आए, वो मुबाइल लेने के लिए गाड़ी के जानी बढ़ा था, फून लेकर और रूम के जानी बढ़ा, और बैट पर बैट कर अभी नमबर डायल करने ही वाला था कि अगदम एक ख्याल इसके जहन में आया, अभी हमदान को नहीं बताना चाहिए, आई थिंक उसे सर्प्राइज देना ही अच्छा है, मौम को इधर से आने के जगे थी, जहां खड़े रहना और घंटो, उस लड़की को सोचनों से सुकून और राहत बखशता था, सिग्रेट का गहरा कश लेकर इसने धुआ हवा में चोड़ा, जब इस धुए में गाजान को इस लाल हिजाब का गुमान हुआ, और जो हाथ से लानत का इशारा दिये इसी की जानिक मतवज़ थी, एक डम इस अक्स को गाजान ने चुना चाहा लेकिन वो अक्स पल भर में गायब हुआ, अपनी बेखुदी पर गाजान को बेसाखता हसी आई, बालों में हाथ फेरकर्स ने अपनी बेखुदी पर शर्मिंदगी जाहर की थी, उफ, आप मेरे ह बस कल का कठीन वक्त गुज़ जाए, आगे की मुश्किलात कम करना मेरा काम है, एक अहिद भरे लहजे में कहता, वो मुंताह सुर्टान को दिलो दिमाग में रखे, सिगरेट के गहरे कश लेने में मगन हुआ था, अपनी फुपू की आदत तो तुम शुरू से जानती हो, पिर आज ऐसा रवया क्यों उफ्तियार किया, जूबिया बेगम ने कमरे में दाखिल होकर बिखरे कमरे का वलहाज़ा किया, और मुंताह को एर्दिकित ढूंडा, जो बैट से पुष्ट लगाए, अब भी यक टक छट की जानी मतवज़ थी, जहन में बस इस सितमगर के अल मुझे उमीद नहीं थी, कि मेरी बेटी इतनी ना समझ भी हो सकती है, जो इतनी छोटी छोटी बातों पर यूं रोए, तर्पेगी, क्या तुम लोगों को मौकर देना चाहती हूं कि वो कहीं, मुंताह सुल्टान कमजोर है, मुंताह सुल्टान में हिम्मत नहीं है, हालाद क खत्म हो चुकी है, अब मैं एक वीरान और खाली रूँ हूँ, ऐसी रूँ जिसे अब लोगों की तन्जिया बाते मुनाफिकाना रवये रूलाते हैं, अम्मी मुझे लगता है, ये मेरी ज्यादा मुस्कुराने की सजा है, आपने सुना ही होगा, कि जो ज्यादा मुस्कुराता है, इसे इतना रोना भी पड़ता है और जिसने भी ये कहा, बिल्कुल दुरूस्त कहा था, जानती है मुझे भी अब रोना अच्छा लगता है ताकि मेरे अंदर का गुबार तकलीफ इन आस्वों के जरीए बाहर निकल सके आज फिर जूबिया बेगम का दिल तर्पा आँके आज फिर नम हुई लेकिन आज उन्होंने सोच लिया था कि मुन्तहा को इस गम से निकालना ही होगा आप शायद भूर रही हो मुन्तहा कि आप किस की बेटी हो मेरी बेटी हो आप सुल्टान अली की बेटी हो और सुल्टान अली की बेटी इतनी कमजोर दिल की कभी नहीं हो सकती आप खुद लोगों को मौका दे रही हो कि लोग आपको जखम दे और आप वो खुशी-खुशी कुबूल करें मुन्तहा अपने आपको मजबूत बनाया जाता है ना कि एक इनसान के जाने के बाद इसके दिये गए रोग के साथ जिन्दगी गुजार दी जाए मैं अब आप से मज़िद कुछ नहीं कहूंगी अपने आपको मजबूत बनाओ या फिर कमजोर ये आप पर है अगर इस इनसान के गम में जीकर अपनी महबब दुनिया वालों को दिखाना चाहती हो तो आप से बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है और आप से बड़ा गुनहगार भी मेरी नजर में कोई नहीं होगा जो एक गयर महरम के लिए अपनी जिन्दगी तबहा कर ले बिना कुछ सुने वो मुन्तहा को सोचो के धारे में छोड़कर कमरे से निकलती चली गई मॉम ये सारी इंफो है इस अड्रेस पर आपने जाना है रात ही इसने सारी इंफो निकाली थी ओके अब मुझे रेड़ी तो हुने दो और खाली हाथ तो बिलकुल नहीं जाओंगी जी मॉम मैं समझ गया सब सामान गारी में मौजूद है बस एक बात मॉम मुझे ना नहीं सुनना गाजान ने हाथ थाम कर फर्याद की थी अपने बेटे की सची लगन पर समरीन बेगम की आँख में नमी चमकी मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी और अगर अल्ला पाक में इसका जोड तुम्हारे साथ लिका है तो वो तुम्हें जरूर मिलेगी बस उमीद को दामन समाले रखना मॉम आप जानती है एक साल पुरा एक साल मैंने अपनी लगन सची लगन रखी है अगर लगन सची ना होती तो मैं आज आके बढ़ चुका होता और किसी दूसरी लड़की को अपनी लाइफ में ले आता लेकिन नहीं मुझे अपने रब पर यकीन था मॉम मौज़े होते है और देखें मौज़ा उस दिन भी हुआ था मैं आफिस में वैठा था कि अचाना बस सारी तफसील इसने मौम के कोश्ट उसाथ ही और मौम अगर मैं ठाहता तो पल भर में इसकी इन्फोन मौल से ले ले लेता लेकिन मुझे अपनी और इसकी दोनों की इज़त का ख्याल था मैं क्यों उसे दुनिया की नजर में वश्कू करके ढूंता मौम एक साल दो साल जितना वक्त भी गुजरता मैं इसका इंतिजार करता लेकिन इसकी इज़त पर हर्फ लाकर अगर उसे हासिल करता तो मुझे से बड़ा जालिम कोई नहीं होता समरीन बेगा में वेसाक्ता इसके माथे पर महबत से भरपूर बोसा दिया मैं नहीं जानती थी के मेरा बेटा इस हद तक इस लड़की के लिए हिससास है मुझे फक्र है गाजान के तुम मेरे बेटे हो मेरा मान हो और इस मान को सदा पाइम रखना और हाँ इन्शालला अच्छी खबर के साथ वापस लोटूंगी गाजान ने वेसाक्ता हां में सरी लाया था लेकिन एक बाद गाजान मैं उसे पहचानूंगी कैसे ना आप इसका नान जानते है ना आपके पास कोई तस्वीर है तो फिर वो लोग हां कैसे कहेंगे और मेरे पास क्या जवाज होगा कि मैं ने बता सकूँ इनके सवाल पर गाजान बेसाफता मुस्कुराया मॉम आप उसे अपने बेटे की नजर से पहचानेंगी मेरी आँखों में मॉम आपको उसका आपस तो नजर आ ही गया होगा और अपने बेटे की चोईस भी आप जानती है कि कैसी है मॉम ये अब आप पर है क्या आप उसे पहचान पाएगी या नहीं समरीन बेगम के चेहरे पर मीठी सी मुस्कुराइट चमकी थी मुझे नहीं पता था मेरा बेटा इस हद तक इस लड़की से महबबत कर चुका है खुश नसीब है वो लड़की जिसे मेरे बेटे ने चाहा है मॉम वो नहीं मैं खुश नसीब हो जो मेरी जिंदगी में आकर मेरी जिंदगी मुकमल करेगी अब आप जाएं और जल्दी से रेडी हो जाएं वरना मैं खुद वहाँ छोड़ कराऊंगा काजान का ये रूप समरीन बेगम को खुशी से दोचार कर गया जो कल तक संजीदगी का आला नमूना था आज खुश मिजाजी की मिसाल काइन कर रहा था नाश्टे की टेबल पर बैठी वो हाशिर की जानी भी मतवज़ी थी तो शायद नाश्टा करने में इस हद तक महुता के जवईरिया की मौजूदगी को भी नजर अंदास कर रहा था फोन की बश्टी रिंग ने इसकी तवज़े बटाई फोन कान से लगाए और टेबल से उठा क्या हुआ अरिवा आज आज आपने इतनी चल्दी कॉल क्योंकि अरिवा का नाम सुनकर जवेरिया भी मतवज़ ही सर मिस लाइबा आप से मिलना चाती है और वो आज ही मिलना चा रही है अरिवा की बात सुनकर कुशादा माथे पर बर नमाया हुए आप जानती है मिटिंग से पहले टाइम लेना पड़ता है तो फिरो किस हैसिया से जित कर रही है सर इनकी कुछ समझ नहीं आ रही कल आपके जाने के बाद वो आई थी लेकिन आप मौजूद नहीं थे और आज इनकी चार कॉल सा चुकी है इसलिए मद्बूरन मैंने आपको कॉल की अरिवा ने तफसिलन जवाब दिया ओके आज शाम को मिटिंग पिक्स करो इनके साथ जान लेते हैं इमें इसलाइबा क्यों मिलना चाहती है जवेरिया के माते पर बल नुमाया हुए इतनी जल्दी उसके मान जाने की जवेरिया को उमीद नहीं थी आपने इन मिटिंग के लिए क्यों हामी भरी जवेरिया की आवास सुनकर पीछी मुड़ा जो बिल्कुल इसकी पुष्ट पर खड़ी थी मुलने की वज़े से वो बेसाफता इससे टकराया जवेरिया का हाथ थाम कर इसमें उसे गिरने से बचाया यह आफिस के मामला थे और मैं आफिस में ही रखता हूँ इस मामले में मुझे तुम्हारी राय नहीं चाहिए हाशिर ने दो टोक अंदाज में कहकर इसका हाथ छोड़ा हाशिर मैं आपकी बीवी हूँ और राय देना मेरा हक है और आप इससे कोई मीटिंग नहीं करेंगे बिल्कुल भी नहीं करेंगे जवरिया का जजबाती पन हाशिर को हरान कर रहा था क्या हो गया है तुम ऐसा बिहेर क्यों कर रही हो एज़ा बिजनस में इसे मिलूंगा ना कि इसका आशिक बन कर जा रहा हूँ एक दम आगे बढ़कर जवरिया इसके सीने से लगी और सक्ती से बाजू कमर के गिर्ब हाइल किये ऐसा मत कहें आपका किसी और पर तवज़े देना मुझे जहर लगता है मुझे वहम होने लगते हैं जैसे आप मुझे दूर जा रहे हैं जवरिया के इभाम पर हाशिर बेसाखता मुंतहा की याद आई थी उसे भी तो ये वहम हुआ होगा कभी आज फिर जहन ने एक सवाल उठा कर उसको बेचैन किया था जवरिया का जिनूरी अंदाज हाशिर को एक नई सोच में डाला एक आम से लग्की से बात करने पर वह ऐसा रियेक कर गई थी अगर मुंतहा सुल्तान का सथ जान लेती तो ना जाने क्या वबाल आ जाता एक दम इसने जवरिया से दूर जाना जाँ लेकिन इसकी गिरफ्ट की मजबूती के बाहस ही मुम्किन नहीं था ठक हार कर नर्मी से इसने अपने बाजो जवरिया की गिर्द हमाइल किये मैंने जिस से अपने करीब करना था कर लिया जवरिया तुम्हारे बाद मेरी लाइफ में किसी भी लड़की के जगे बाकी नहीं है लहजा किसी भी एहसास से आ ली था हाशिर की जाने से ये इज़ार सुकून जवरिया को मस्नूई लगा लेकिन आँखों की नमी को परे धकेल कर इसने सीने से सर उठाया मैं जानती हूँ हाशिर लेकिन मैं अपने दिन को कैसे समझाओ जो हर वक्त उलजनों में उलचकर मुझे हलकान रखता है अपना हाथ इसके सीने पर रखकर इसने जुकी आँखों किसंग कहा उलजनों से निकालना तुम्हारा काम है ना कि मेरा चलता हूँ देर हो रही है लेकिन कपड़ों कर नजर पढ़ती है उसे शदीद कोफ्त हुई थी सीने के पास शर्ट पर जवरिया की लिक्रिस्टिक का निशान आ चुका था मैं चेंज कर लूँ इस पर निशान पढ़ चुका है जवरिया ने भी शर्ट की जानी देखा उसे अपनी बेखुदी पर बेसाखता शर्मिंदागी ही नजरे जुका कर इसने रूप मोड़ा उपर आकर चेंज कर ले मैं ड्रेस निकाल देती हूँ तेजी से कहकर वो उपर की जानी बढ़ गे हाशिर भी सर जटकता इसके पीछे आया ताय अम्मी की तरफ चली जाना वो तुम्हें याद कर रही थी शर्ट के बटन बंग करता उस शिशे में से मारिया की जानी में तवज्जे हुआ मैं परसू तक वापस आऊंगा तो इसलिए वहां कुछ दिन रह लेना जब दिल करे तो वापस आ जाना आज और एक गहरा जटका मारिया को लगा नजाने ये काया पिलट कैसे हो रही थी ये इसकी दुआओं की कुबूलियत थी फिर किसी के समझाने का गहरा असा बहरेयान जो था मारिया के लिए बहुत खुशगवार था ठीक है चली जाओंगी लेकिन शाम में वापस आ जाओंगी आन्मी फिर अकेला महसूस करती है और जाना भी तो दूसरे पोर्शन में ही है आफा को इसकी घर के लिए फिकल मंदी पर शदीद हैरत हुई इसके इतने बुरे रवये के बावजूद भी मारिया को इस घर की फिकल की उसे अपनी गल्दियों का एहसास शिद्दत से हुआ था लेकिन मुंतहा की बरबादी का अफसोस ऐसा था जिसका एहसास निदामत पल भर में खतम कर देता नहीं आज रात वही रुक जाना ताई अम्मी को अच्छा लगेगा अम्मी के पास मुंतहा है वो आज समाल लेगी जी ठीक है इसकी फर्मरवरदारी आज राफा को किसी गुस्ताखी पर उकसा रही थी लेकिन अपनी परसू की बेश्तियारी के बाद इसने फिलहाल अपने दिल को सवाल नहीं बहतर समझा मैं निकलता हूँ देर हो जाएगी जी मारिया ने जी कहकर इसकी पुष्ट को घुरा दर्वाजे के जानी बढ़ता वो मुड़ा और वापस मारिया की चानी बाया बेसाफता आके बढ़कर मारिया के माथे पर महरे महरे महबत सबब किये बिना कोई बात किये कमरे से निकल गया एक दब मारिया के हवाज भी जन जनाएं कि ये पल भर में क्या हुआ समझ में आते ही लबो पर दिलकश मिस्कुराहट चमकी थी और हाथ बेसाफ़ता माथे की जानिब गया पूरे एक साल बार ये इनायत मारिया की दिल की दुनिया में फूल खिला गए लंज को महसूस करती वो अपने रब की शुकर गुजार हुई थी साहाब जी बाहर एक औरात आई है और वो आप से मिलना चाहती है लाउंज में मौजूद अगाजान को अफजल ने आकर इतला दी अभी जान भी किसी औरत का सुनकर हैरान हुई थी भी जो इन्हें अंदर अगाजान एकड़म सीधे होकर बैठे और अभी जान भी एकड़म मतवज्ज हुई थी असलाम लेकुम लाउंज में एक पुरवाकार पैतालीस साला औरत को देखकर अगाजान चौंके थे देखने में वो काफ अमीर कबीर लग रही थी अबजल और दूसरा मुलाजी मुक्तलिक टोक्रियों में सजा सामान लाउंज में रखा अगाजान जैसे इनके आने का मकसद समच चुके थे वालेकुम सलाम अभी जान ने आगे बढ़कर मसाफा किया इन्हें बैटने का इशारा दिया मैंने पहचाना नहीं अगाजान एकदम हुद्दे पर आई जी जानती हूँ ना मैं आपको जानती हूँ और ना आप मुझे जानते हैं लेकिन किसमत मुझे यहां तक लाई है मैं आपकी बेटी के लिए अपने बेटे का रिच्टा लाई हूँ एकदम आगाजान के साथ साथ अभी जान को भी शदीद फैरत कजटका लगा जूबिया बेगम भी लाउंज में दाखिन हूई थी बहू चाय पानी कर दिजान करो यह हमारी खास महमान है अभी जान ने जूबिया बेगम को कहा गोया ने वहां से भीड़ना चाहा जी अमार जान जूबिया बेगम सलाम करके वापस किचन में चली गए आप मेरी बेटी को कैसे जानती है कहा मिली वह आपको यगदम सम्रीन बेगम सोच में रूबि थी एक ख्याल कुंदा इनके दिमांद में कल आपको याद होगा शायद कि दो लग्किया थी और मैं भी इस वक्ट वहां मौझूद थी मैंने उस बच्ची को देखा वहां लेकिन वो मुझे नहीं देख पाई आगर जान को बेसाफता मुंताह का ख्याल जहन में आया लेकिन अभी भी वो उच्चे थे तो आपको इस घर का पता कैसे मिला ढूनने से तो खुदा मी मिल जाता है और अगर लगन सच्ची हो तो सब कुछ हासिब हो जाता है हंदानी साथ मेरी लगन सच्ची है तब ही यहां मौझूद हो यकीन जाने यह बच्ची मेरी आँखों को भाव गई है और शायद मेरे बेटे के लिए उससे अच्ची कोई लड़की नहीं होगी मैं बहुत मान से यहां आई है यह मेरे बेटे का कार्ड और यह इसकी तस्वीर है फैमिली में मेरे दो बेटे और मैं हूँ एक बेटा कुछ अरसे से इंगलेंड में कयाम पजी है सिद्धी की इंपायर का नाम आपने सुना होगा उस कमपनी के ओनर का नाम गाजान सिद्धी की है कार्ड और तस्वीर उनकी जानी बढ़ाए उसमें उमीद तल्ब नजरों से अगजान की जानी देखा अगजान की नजर बेसाफ़ता तस्वीर की जानी बुठी 30-39 साला वो खुब रूँ शकल का नوجवान था सेया भवर सी आंकें सर पर जेल से सजे ब्राउन बाल और वजीहा चेहरे पर सजी डाड़ी इसकी खुबसूरती में इजाफा थी ये शार किसी बिजनस मिटिंग की तस्वीर थी सेया सूटेट बूटेट में सजाव शक्स अपनी शानदार परसनलिटी की वज़े से अगजान को बेहत पसनाया बेसाफ़ता इनके जहन में मुन्तहा का अक्स नमाया हुआ और अपनी पोती की खुशबक्ती पर उन्हें यग्व, सुकून मिला लेकिन इतनी जल्दी फैसला करने के हक में वो बिलकुल नहीं थे कुछ मुन्तहा का सेयाम आजीन को कुछ भी कहने से रोक रहा था आप यहाँ हमें बहुत अच्छा लगा लेकिन अभी हम देखे, आप सोच समझ कर फैसला कीजिएगा मेरी उमीद मत तोड़िएगा आप मेरे बेटे के बारे में तमाम तर तफ्तीश करवा ले लेकिन एक मौका जरूर दीजिएगा बिना जाचे, प्लीज, कोई फैसला मत कीजिए समरीन बेगम ने बेसाफता इनकी बात काटी थी और अगरचान जो इन्हें सच बताने वाले थे वो दर्मियान में ही रह गए देखे बेहन जी, आप हमारी बात सुनें हमें आप का बेटा बहुत पसंद आया लेकिन फैसले का खित्यार हमारे पास नहीं क्योंकि ये फैसला करने का हक उनके माबाप का है हम घर में बात करके ही आपको कोई जवाब दे पाएंगे उमीद करता हूँ, आप बुरा नहीं मानेंगी और हमारी बात को समझेगी अगाचान ने मतानत से कहकर बात समेटी आप चायब ये, अबीचान ने इनकी तवज़ चाय की जानित दिलवाई दीमी मुस्क्राहाट के संग उन्होंने कब थामा बेशक फैसले का फित्यार आपको है लेकिन मेरी इलतेजा को भी मद्दे नज़र रखिएगा मेरा ये नंबर है और अगर आप मुनासिब समझे तो मुझे भी कांटेक्ट नमबर फराम कर दे अगाजान सोच में डूबे कि नमबर दे या ना दे जूबिया बेगम आप नमबर दे इन्हें अगाजान ने जूबिया बेगम को इशारा किया अजबात में सरी लाकर उन्होंने नमबर नोट करवाया मैं चलती हूँ इस उमीद पर कि आप मेरी कुजारिश पर गौर जरूर करेंगे समरीद बेगम हैंड़ बेगम उठाएं दोबारा एक इलतिजा किया वहां से निकली थी और अगजान और अबीजान को सोच के दहारे में छोड़ चुकी थी अगजान जूबिया बेगम और अबीजान को कमरे में आने का हुकम दे कर जा चुके थे जूबिया बेगम की खुशी का ठिकाना नहीं था कि उनकी बेटी के लिए इतना अच्छा रिष्टा आया है लेकिन मुंतहा का माजी इनकी खुशी पर ओस बन कर गिरा अगजान आपने बुलाया जूबिया वेगम ने सवाल किया अगजान के जानित देखा जूबिया वेगम आप क्या कहती हो समरीन खातून अच्छे घराने की लग रही थी अगजान मैंने आपको अपने उलाद के फैसले करने का इस्तियार बहुत पहले दिये था अब भी ये इस्तियार आपके पास है कि आप जो फैसला करेंगे मुझे मन्जूर होगा लेकिन आगजान मुंतहा की जिन्दगी का उस्या बाप हर फैसले को रोक देता है हाशिर अली उसकी जिन्दगी से तो चला गया लेकिन एक स्या धबा उसके दामन पर लगा गया सुविया वेगम ने बेसाखता नजर जुकाई आगजान खुदारा मैं अब भी हाशिर के बारे में कुछ गलत नहीं कह रही क्योंकि मैंने उसे बच्चपन में पाला है मेरी अलाज जैसा अजीज था मुझे लेकिन इसकी कीगई स्यादती मेरी बच्ची की जिन्दगी तबहा कर गई पहली मरतबा इनके मुझे शिक्वा निकला था और अब जान की आँखे नम हुई चानती हूं बहू तुम्हें वो हद तरजे अजीज था इसका गुना बहुत बड़ा था और तुम्हारा जर्फ इससे भी बड़ा है जो तुमने आज तक उससे नफरत नहीं की ये तुम्हारी नेक और साफी है बहू जो ये घर अभी तक काईम उदाइन है फिर दोस की वेटी को अपनी बहू कुबूल करके तुमने हमें तुम्हारे आगे सर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा तुम्हारा ये एहसान बहुत बड़ा है बहू जो हम कभी नहीं उतार सकते अभी जान आप मुझे शर्मिन्दा मत कीजिए इन सब में कमस कम मारिया की कोई गलती नहीं थी तो उसको क्यूं सजा मिलती बहरेहाल इस वक मुन्तहा का मामला अहिम है और आगजान मैं अपनी बच्ची को अकेला नहीं रहने देना चाहती वरना वो पागल हो जाएगी ठीक है बहू मैं आफाक को कहता हूँ कि वो उस लड़के के बारे में पता करवाए और मुन्तहा से अभी ये बात चुपाना ही जरूरी है और रहे गई मुन्तहा के माजी की बात वो हम संवरीन खातून को बता दे के ठीक है आगजान मेरी कोशिश तो यही रहेगी कि उसे खबर ना हो लेकिन अगर उसे खबर हो गई तो तूफान आ जाएगा बहू तुम इसकी फिकर ना करो जब तक मैं जिन्दा हूँ मुन्तहा पर ना कोई आच आने दूँगा और ना ही उसे अपनी जिन्दगी बरबात करने दूगा आप परिशान मत हो जूबिया बेगम मैं सरहिला कर रह गई क्या कोई आया था असर की नमाज अदा करके वो किचन में आई थी जह मवजूद साजु सामान ने मुन्तहा की तवज़े की जी जूबिया बेगम बेसाफता मुरी मुन्तहा की किचन में आने की उमीद नहीं थी एकदम उसोच में डूबी थी कि मुन्तहा को क्या जवाब दे अमी मैं कुछ पूछ रही हूँ ये साजु सामान कैसा है मुन्तहा ने दोबारा सवाल किया इस से पहले वो कोई जवाब देती अब्भी जान के जन में दाखिल हुई तम्हारे रिष्टे के लिए कुछ लोग आये थी अब्भी जान का जवाब सुनकर मुन्तहा के सर पर एकदम धमाका हुआ हवाज जनजना कर रहे गए ये क्या बेहुदा मजाक है और किस हक से वो लोग मेरा रिष्टा लाएं चहरा एकदम सपाट हुआ बात करने की तमीज भूल गई हो आप अब्भी जान भी एकदम संजिता हुई अब्भी जान मैंने कोई बत्तमीजी नहीं की मैंने महज एक सवाल पूछा है हाँ मैं जानती हूँ आपने सवाल पूछा है लेकिन आप अपना अंदाज मिलाहिज़ा करे तो आपको अपनी गल्ती का एहसास हो और रहे गई रिष्टे की बात तो ये फैसला हम करने ही वाले थे सारी उमर आपको घर बिठा कर नहीं रख सकते वो खातूर और उनका बेटा हमें पसंद आ गया है इन्हीं हम हाँ भी कहने वाले है मंताहा का चेहरा ये सब सुनकर खतरनाक हद तक संजीदा हुआ गाल पर शलकती सुरकी उसके गुसे को जाहर कर रही थी ये आप क्या कह रही है क्या आप सच नहीं जानती कि एक साल पहले कौन सा दबा मेरे दामन पर लग चुका है और आपको किसने कहा मैं शादी के लिए हाँ बोलूँगी मैं मर जाओंगी लेकिन शादी नहीं करूंगी मेरी बात भी आप कांद खोल का सुन ले इस से तमगर का जाना शायद मुन्तहा को बत्तमीज बना गया जो आज वो सारे अदब भूल बैठी थी मुन्तहा सुल्तान मत भूले कि हम आपकी अबी जान है आपका गुस्ताखाना रविया आपकी जात को जेद नहीं देता और ये मेरी बरदाश्ट से बाहर है कि आप ये रविया इस घर में इक्तियार करे हमारी नर्मी का नाजाएस फाइदा मत उठाए मुझे नहीं चाहिए कोई नर्मी नहीं चाहिए कोई महबत मुझे मेरे हाल पर छोड़ दे वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा अगर मुझे शादी के लिए मजबूर किया तो मैं ये घर छोड़ कर चली जाऊंगी फिर देते रहिएगा दुनिया वालों को जवाब चटाख एकदम मुझे को अपना गाल जलता हुआ महसूस हुआ बेसाखता गाल पर हाथ रखकर इसने अभी जान की जानिब देखा आइंदा कर ये अलफाज अपनी मुझे निकाले तो बोलने के काबिल नहीं रहेगी और ये फैसला आपको मानना ही होगा हर हाल में मानना है हम आपको अपनी जिन्दगी तबाह करने का मौका बिलकुल नहीं देंगे मुंताह के आँखों से एकदम आशू बहे ननी सी नाख हर तरजे सुर्क हुई बिना कुछ बोलें चहरे पर सक्ती लिए वो भागती चली गई अबी चान को उसके आँसो तकलीब दे गए लेकिन ये सक्ती इस वक्त इन्हें जरूरी लगी थी मुंताह के जाती वो भी अपने कमरे के जाने बढ़ गई हेलो अरीबा कैसी हो आज एक साल बाद इसने अरीबा से राप्ता किया था हाशिर से निकाह के बाद हाशिर ने उसे सक्ती से मना किया था कि वो आफिस नहीं जाएगी और नहीं अरीबा से राप्ता रखेगी जवेरिया को आज भी वो दिन याद था जब हाशिर सुल्तान एक दिन बहुत ठकाहारा लोटा था अपना गम भूलकर वो हाशिर को देखकर हैरान हुई थी जो विखरा विखरा जवेरिया को परिशान कर गया जवेरिया के लाग कुछने के बादूद इसके पास कोई जवाब नहीं था जवेरिया जो इसके नर्म रवये की उमीद लगा कर बैठी थी वापस आने पर उसका रवये नहायत कटीला था वक्त के साथ बेतकल्फी तो हैल हो चुकी थी लेकिन हाशिर को शायद अब इसकी तलब नहीं थी या फिर उसे जवेरिया से निकाह अपनी गलती से बढ़कर कुछ नहीं लगा ना जाने कितनी मरतबा जवेरिया ने इस रिष्टे को नाम देना चाहा लेकिन हाशिर की बेतावजी उसे नाकाम बना देती हेलो कौन बात कर रहा है एकदम जवेरिया खयाल से चौकी मैं जवेरिया बात कर रही हूँ तुम्हारे ओफिस में जॉब करती थी, शायर तुम्हें याद हो, जवेरिया की आवास सुनकर अरीबा को शदीद हैरट का जटका लगा, वाट अ पिलेजन्ट सर्प्राइस, जवेरिया तुम कहां चली गई थी, मैंने तुम्हें बहुत ढूंडा, और कॉल्स भी बहुत की, लेकिन तुम्हारा कुछ पता नहीं चल पाया, कहां हो, कैसी हो तुम, मेरी शादी हो चुकी है, जवेरिया ने दो टोक अंदाज में कहा, वाट, ये कब, और कैसे, और किसे हुई है, जवेरिया ने आज सब बताने का ठान दिया था, हाशिर अली हमदानी से, एक तफाकुर ता उसके लहचे में, जिसे सुनकर अरीबा भी चौकी, सर, वाट, सर के साथ, तुम्हारी शादी हुई है, जवेरिया ने मुझे, जवेरिया मुझे तफसिल बताओ, सुनो अरीबा, अभी मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकती, तुम्हें बस मेरा एक काम करना है, मुझे नरहे काम कर दो, मैं तुम्हारा इहसान कभी नहीं भूलूंगी, पर जवेरिया, अरीबा ने कुछ कहना चाहा लेकिन जवेरिया ने इसकी बात काटी, प्लीज, इंकार मत करना, मैं तुम्हारा यहसान कभी नहीं भूलूंगी, कल कैफे 9-5 में तुम्हारा वेट करूंगी वहां सब इंफो मुझे परहम करना, अपना ख्यार रखना, कल मिलते हैं, अपनी बात मकमल करके इसके गोश्कजार करके, इसने फोन कट किया, और बैट क्राउन से टेक लगाई, आप सिर्फ मेरे हैं हाशे, किसी और कर मैं आपको होने नहीं दूँगी, और किसी ने ऐसा सोच तो मैं से जिन्दा नहीं रहने दूँगी, जुनून भरी अंदाज में कहती, वह आखी मून गई, मॉम क्या फैसला हुआ, और उस लड़की का नाम क्या है, कुछ पता चला, गाजान की बेसबरी हद दर्जे थी, रास्ते में ही गाजान की कॉल देखकर समरीन बेंगम मुस समझ गए हैं, बहरहाल अगर वो ना भी समझ पाए, मैं दोबारा उस बारे में बात करूंगी, मॉम मैं बस अब जल दल जल खुश खबरी चाहता हूं, बेटा आप तो हतेली पर सरसो जमा रहे हैं, समरीन बेगम का अजीब औ गरीब जवाब सुनकर गाजान सोच में बाकी बात मैं अब घर आकर करती हूं, आप रिलेक्स रहें, इन्शालला फैसला आपके हक में होगा, मॉम इस वक्त मैं आफिस में हूँ और शाम में ही लोटूंगा, और मॉम अभी हमदान को इस बारे में कुछ पता नहीं चलना चाहिए, मैं उसे सर्प्राइज देना चा जी मॉम, मैं जानता हूं, इस वक्त अहम मिटिंग है, बाद मैं फिरी होकर कॉल करता हूं, समरीन बेगम ने भी अलविदाई कलमात अदा करके फोन रखा, दूसरे जानी काजान भी कॉल बन किये, चेर से टेक डगा कर बैठा, दिल में बेसाखता उसे ख्याल आया, लेकिन उसे अपनी किसमत पर यकीन था, ये यकीन ही था जो उसे इस मरहले तक लाया था, मिस अरीबा, आइंदा कर आप से, ये गलती हुए तो अन्जाम की जिम्मेदार आप खुद होगी, ओफिस में दाकिल होते ही, कुशादा पेशानी पर बलनुमाया गेरस ने, अरीबा की मौका ना मिले, जी सर, आइंदा ख्याल रखूंगी, भेजे मिस लायबा को अंदर, जान लेते हैं कि वो आखिर हमसे क्यों मिलना चाहती है, टेक लगा कर इसने दोनों हाथ थोड़ी पर रखे, जी सर, मैं भेजती हूँ, कुछ दिर बार डाक, महरून पैन कोट में मलबوس, हाई हील्स पहने, चेहरे पर हलका मेकप सजाए, खुश्बों में बसी, वो आफिस में दाखिल हुई, हाशिर ने एक नजर, इसके जानिब डार कर नजर फेर ली, टेबल के करीब आकर इसने हाथ आगे बढ़ाया, मैं गयर लड़कियों से हाथ नहीं मिलाता, हाशिर के का माथे पर बल नुमाया हुए, इस हकीकत को इसने सबसे चुपाया था, फिर लाइबा खान को ये हकीकत कैसे मालू ही, दिमाग में सवाल करता, वो बजहर नॉर्मल था, इस बात का मकसद, हाशिर ने दो टोक कहा, मकसद तो बहुत कुछ है, इस निकाह की हकीकत भी सुनना चाहेंगे, फिस अरीबा आप यहां किस मकसद से आई है, हाशिर का अंदास सर्दो सपाट था, एकदम लायबा भी इसके लहजे से सहमी, लेकिन अपने उपर आप उपाती हूं मुद्दे की बात पर आई, डील करना चाहती हूं मैं आप से, अब रूच का कर इसने कहा, कैस अपनी घटियापन का आपने सोचा भी कैसे, आउट निकले मेरे आफिस से, लायबा एकदम कापी थी, लेकिन आज आ या पार को फैसला वो कर चुकी थी, क्या आप अपनी बेज़ज़ती भूल चुके हैं, हाशिर अली हमदानी, या फिर नजर चुरा रहे हैं, एक और बा कोशिश कीजेगा, कि अपनी शकल मत दिखाएगा, वरना मुझसे बुरा आपके लिए कुछ नहीं होगा, मेरी ओफर हमेशा काइम रहेगी, आगे सिंदगी में जाकर, शर्द आपको मेरे मकसद की समझ आ जाएं, डिटाई का मظाहरा करती हाशिर को बिना बोलने का मौका द दिए, वो हैंड बेक थामे, वहां से निकलती चली गई, हाथ मार कर इसने टेबल पर मौझूद तमाम चीज़ों का समीन पर फिक कर, इसने अपना गुस्सा इन बेजान चीज़ों पर निकाला था, आज मुंतहा मौझूद नहीं है, डाइनिंग हॉल खाली देखकर यगदम चौके, क्या, थपण, शाजिया बेगम, ये क्या हरकत है, आपने मुंतहा पर हाथ क्यो उठाया, जवाबन शाजिया बेगम ने सारी तफसील आगाजान के गोश्कुसार कर दी, शाजिया बेगम, हमने आपको मना भी किया था, कि अभी मुंतहा को इस हकीकत से आग देंवल होगा, क्योंकि वो ठान चुकी है कि वो अपनी जिन्दगी अकेले गुजारेगी, इस सब में आपने उसे हम से ज्यादा मुतनफर भी कर दिया, हाँ, चांती हूँ, वो मुतनफर होगी, लिकिन अब वो जिद में फैसला भी करेगी, एक साल में हम उसे इतना तो ज जान गये हैं, जिद के फैसले अच्छे नहीं होते, कुछ फैसले जिद में अच्छे भी साबित हो जाते हैं, हम जाते हैं उसके पास, बात करते हैं, बच्ची ने राच से कुछ खाया भी नहीं होगा, अगर जान बिना नाश्ता की टेबल से उठे और उपर की जानी उपर जाने का इरादा मुल्टवी करके वो फोन के जानी बाये जहां दूसरी जानी समरीन बेगम मौजूद थी सलाम दूआ के बाद उन्होंने पहला सवाल ही उनका फैसला जानने का किया और उस लड़की की निशानदा ही भी की आगाजान को भी ये सवाल दहला रहा था कि कहीं वो मारिया के बेटी के रिच्टे के लिए सोच रही हो इस बात का जिकर उन्होंने शाजिया बेगम से भी किया था लेकिन वो शायद समरीन बेगम की नूरे नजर जान चुकी थी मुंतहा का इशारा वाज़े होती ही आगाजान ने तमाम तर हकीकत समरीन बेगम को बताने का फैसला किया गाजान सामने बैठा समरीन बेगम की जानी भी देख रहा था वो उन्हें लाओड स्पिकर आन करने का इशारा दे रहा था इससे पहले में लाओ डिस्पिकर आउन कर दी गाजान की मुबाइल पर हमदान का नमबर टमका वो शुक्षगवारियत से फोन लिए बाहर की जानिब बढ़ा और दूसरी जानिब आगाजान ने मुन्तहा के सेया माजी की तमाम तर तफसीर समरीन बेगम के गोश्गुसार कर दी बर इतना बड़ा इंकशाब सुनकर समरीन बेगम दहल कर रह गई इतनी तुल्ख हकीकत सुनकर समरीन बेगम के आँखों में नमी चमकी और अपने माजी की सच्चाई सामने वाजिवी अगाजान भी उनकी खामुशी देखकर यखलब परिशान थे तौका यही थी कि अभी इंकार मुपर आएगा लेकिन समरीन बेगम के तफसिली महबत से लवरेज चवाब ने अगाजान के चहरे की रौनक बहाल की अगाजान आप मुझसे उमर में काफी बड़े हैं और मैं आपको अगाजान कह कर ही पुकारूंगी मुझे सच्चाई जान कर भी कोई एतिराज नहीं है एक गुजारिश है आपसे ये तमाम तर हकीकत गाजान बेटे से बिलकुल नहीं कहेंगे ये बात हम दोनों के बीच रहेगी वक्त आने पर मैं खुद उसे इस सच्चाई से रोशनास करवाऊंगी मगर ये गलत अगर मगर कुछ नहीं बस ये मेरी इलतिजा या फर्याद समझ ले समरिन बेगम ने कहा आगजान की बात दर्मियान में ही उचकी मुझे वो बच्ची नहायत पसल आई है उमीद है आप मेरी बात समझेंगे ठीक है बच्चे हम मान लेते हैं आपकी बात बहुत बहुत छुकरिया तो क्या मैं रिष्टा पका समझू और अगर जान मैं शादी जल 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 चाहती हूँ अगर जान की तो गोया दिली मुराद बराई जी हमें मन्जूर है बागी की तफसील का भी आपको हम आगा करेंगे जी अगर जान मैं अपने बेटे को ये खुशकबरी सुना दो गाजान को अंदर आते देखकर वो मस्कुराई थी फोन बन करके वो गाजान की जानिप आई और माते पर बोसा दिये वो खुशी की खबर इसके गोश गुसार कर दी गाजान सिद्धी की मुंतहा सुल्तान तुम्हारी हुई मुंतहा वे साफ़ता गाजान की मूँ से निकला जितनी खुबसुरत थी इतना ही नाम भी प्यारा था गाजान का मन चाहा के बार बार इसका नाम पुकारे लेकिन इस वक खुशी हावी थी क्या मॉम आप सच कह रही है वो मान गए ओ माई गाजान को अब भी अकीन नहीं आया था ये आपकी नेकी है नेक नियती है जो बात यहां तक पहुँची है गाजान इसके मुस्कराते चहरे को देखकर वो सोच में डूबी थी मुंतहा की सचाई फिलहाल चुपाकर उन्होंने कहसान को उसकी खुशी तो दे दी थी लेकिन अगर आगे जाकर वो ये सचाई उसे जरूर बताने वाली थी हाशी क्या हुआ आप कुछ उल्जे हुए राज से देख रही हैं कि उसे होश की दुनिया में वापस पठखा नहीं ऐसा कुछ नहीं है तुम बताओ नाश्टा क्या तुमने हाशी ने इसकी जानी देखा जो सामने मौजूब चेयर पर बैठी इसी की जानी मतवज़ थी आप भूकी हो तो मैं कैसे खा सकती हूँ जवेरिया ने इसके जानी देख कर कहा हाशी को यफलक इस पर तर्स आया था जो हर वक्त इसकी फिकर में हलकान रहती थी जवेरिया अपना ख्याल रखा करो मेरी मसरूफियत ऐसी है कि मैं तुम्हें वक्त नहीं देपाता हाशीर का अंदाज हारा हुआ सधा वक्त की तलब भी किसे है मुझे तो आप की तलब है जवेरिया की जुमाईनी बात पर हाशीर ला जवाब गुआ चलो नाश्ता करते हैं जवेरिया की बात को नजर अंदाज किया इसने अलग ही जवाब दिया एक बच चुका है खानसमा खाने की तैयारी भी कर चुका है फिलहाल मेरी भुक मर चुकी है जवेरिया का अंदाज सपाट हुआ और वो उठकर अंदर की जाने बढ़ी लेकिन हाशीर ने फौरण बाजू बकर कर उसे रोका जवेरिया के चहरे पर चमक आई शायद हाशीर को इसकी फिकर थी लेकिन बजाहर वो इजहार नहीं करता था हाथ छोड़े मेरा अंदर जाना है लहजा सर्द था और अगर मैं ना जाने दूँ तो हाथ छोड़कर पीछे से उसे अपने हिसार में लिये इसने धीमे से कान में सरगोशी की तो मैं जबरदस्ती चाऊंगी हाथ को हरकत दे कर इसने बाजू हटाने चाहें मैं जबरदस्ती भी नहीं चाने दूँगा हाशिर बे तकल्लुफाना रवया जवेरिया को हैरान कर रहा था क्या चाह रहें आप सेया आखों में आसू नमुदार हुए तुम्हें बे साखता इसके मूँ से निकला जूट मत बोले आज हाशिर आपने कभी चाहा ही नहीं हाशिर की गिरफ्त एकदम धीली हुए जवेरिया ने सीधा दिल पर वार किया था सच बोला है मैंने क्योंकि अगर ये जूट होता तो आपकी गिरफ्त कमजोर ना होती इसके हिसास से निकलती हुं अंदर की जानी बढ़ गई हाशिर अली हमदानी इस बार भी खाली दामन रह गया था सज़ाद आज सारे स्टाफ के लिए इस्पेशल लंच का अरेंज करवाना गार्ड, वर्कर कोई एक शक्स भी बाकी नहीं रहना चाहिए सब को आज इस्पेशल फील्ड करवाना और एक ज़रूरी काम ये चेक इस्पेशल यतीम बच्चों के लिए है इसकी खबर मेरे और तुम्हारे अलावा किसी को नहीं होनी चाहिए याद रखना, किसी को भी रही गाजान की खुशी का शायदाश ठिकाना नहीं था दिल की मुराद ऐसे बर आई थी कि उसे अब भी यकीन नहीं था सर, इस यू डोन्ट माइंड मतलब आज आज आप बहुत खुश लग रहे हैं बस सज्जाद, जब दिली मुराद पूरी हो जाएं तो खुशी खुदबखुद उमट कराती है ऐसा ही समझ लो, दिल की मुराद बर आई है अल्ला पाक आपकी खुशी सलामत रखे सर आप बहुत अच्छे हैं, जो हम सब का इतना ख्याल रखते है अब तुम ज़्यादा तारिफ कर रहे हो सज्जाद, मैं इतना भी अच्छा नहीं हूँ गुस्जाद जानते हो मेरा तुम पर ही निकलता है सबसे पहले सर वो तो गलती भी अक्सर मेरी होती है वरना आपकी नेचर हमदान सर से बहुत अलग है वो तो छोटी छोटी बातों पर भड़क जाते है सज्जाद ने साफ कोई का मुझारा किया वो जरा अलग तबियत का है इसका गुस्ता भी मिसाल कि उसकी माफी इससे बढ़कर बेमिसाल है तुम उसकी बातों को बुरा ना माना करो उसने हस्ते वे कहा सज्जाद ने हमदान की मजीद हकीकत बताना चाही लेकिन वो गाजान की खुशी खराब नहीं करना चाहता था जी सर बिलकुल वो बहुत अलग है खेर तुम जाओ और जो काम कहा है वो करो सज्जाद सर हिला कर बहा निकला और काजान भी एहम फाइल की जानिक मतवज्जे हुआ आ गए आप यकिनन आप भी सिफारिश ले कर आएं होंगे आगाजान की आहट और मखसूस खुश्बू महसूस करके इसने बिना मुड़े कहा समीन पर बैठी गुटनों पर बाजू लपेटे वो उल्जे बिकरे हुलिय मलूस थी सिफारिश नहीं हम अपनी बेटी को मनाने आएं हैं जो अबी जान आपके साथ जादती कर गई है उसकी माफी मांगने आएं है मुझे कुछ नहीं चाहिए मुझे अकेला रहना है लेकिन मुझे आपके साथ रहना है अगाजान का जवाब सुनकर उसकी हिम्मद बनी अगाजान मुझे किसी के साथ नहीं रहना ना ही शादी करनी है आप अबी जान को समझा दे वरना मैं अपनी जान ले लूँगी कठोल लहजे में कहती वागाजान के आँखों में नमी का बास बनी हाशिर अली उसकी जिन्दगी में इतना गहरा दुख दे गया था कि शादी के नाम से भी वो कापने लगी थे शादी एहम फरीजा है हमें अदा करना ही होगा आगाजान ये एहम फरीजा अदा करते करते कहीं आप मेरा जनाजा ही न उठा ले ये भी याद रखिएगा मुंतहा एकदम आगाजान धाड़े थे क्या चाहती है आप क्या आप अपने माबाप को खुश नहीं देखना चाहती क्या आपको उनके उदास चेहरे सकून देते हैं बताए हमें क्यों इतनी पत्थर दिल बन गई हो क्या आपके दिल में जरा भी रहन नहीं है तकलीफ में रहना तकलीफ देना आपका पसंदीदा काम बन गया है मुंतहा बेटी हमें तो लगता है आप बदला चाह रही है कि जैसे आप तड़प रही है वैसे ही हम तड़पे मुन्तहा का दिल आगाजान की तुलक बात सुनकर गोया मुठी में आया नहीं जटके से उटकर वो आगाजान की जानी बढ़ी जो एक जानी खड़े थे आगाजान ने इसको हाथ के शारे से रोका मज़ीद आगे मत बढ़िये का आपकी सोच हम पर वाजिव हो गई है हम जान चुके हैं कि हमारी आपकी नजर में क्या हिस्यत है नहीं आगाजान ऐसा नहीं है बेसाथता आगे बढ़कर मुन्तहाने अगाजान का हाथ थामा था हमारा हाथ छोड़िये कोई हक नहीं है कि हम आपको कुछ कह सके अगाजान मेरी बात सुने प्लीस एक बार सुने मैं नहीं जिपाऊंगी प्लीस ऐसा फैसला मत करे जो तबाही का बास बने मुन्तहा अभी आप अपना सोच रही है अभी आप पर खुदगर्जी जहावी है क्या आपको जरा भी ख्याल लही है कि आपकी मा कैसे तड़कती है बाप कैसे बिस्तर का होकर रह गया है यहां सब आपकी फिकर में हलकार है और आपको सिर्फ अपनी परवा है अगर आपको अपनी फिकर है तो फिर सच भी सुने जिस शक्स के लिए आप ये रोग लगा कर बैठी हुए एक साल पहले ही शादी करके अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ चुका है मुंतहा का हाद बेसाखता पहलो में गिरा और दिमाग में गोया धमाग के हुए दिल आज फिर तूट कर बिखरा आगाजान ये क्या धराम से वो जमीन पर गिरी आगाजान ने इसका गिरना महसूस किया लेकिन रुख मोर कर वो महस जब्त कर गए आंसु कत्रा दरकद्रा जमीन पर बेहें लेकिन मुंसे एक लब्स नहीं निकला आज इस जालिम ने एक और सितम ढ़ाकर अपनी बच्ची कुची महबद भी दफन कर दी थी मुंतहा हम आपके फैसले का इंतिजार करेंगे उमीद करते हैं के फैसला हम सब के लिए अच्छा होगा जब्त कदामन थामें वो कमरे से निकलते चले गए इस वक्त मुंतहा सुल्तान का गम उसे खुद गलत करना था दर्वाजा बन करके वो जोर जोर से चिलना आई थी अपनी सारी तकलीफ दरदा आज इसने बहार निकालने का तह किया चीक चीक कर गले में शदीद खराशी आ चुकी थी लेकिन दिल कर रहा था कि आज तकलीफ हद से बढ़ जाएं लाल चहरा सुक किये उसलसल डोती चली गई मुंतहा सुल्तान की जिंदगी का महवर आज बदल चुका था सबके लाग समझाने पर भी समली नहीं थी और एक उमीद थी कि वो जालिम सितमगर आएगा इसको अपने सहर से आजाद करेगा लेकिन वो लौट कर तो नहीं आया अपनी नफरत वो आगजान की जानिब से इस तक पहुँचा गया मार दिया तुमने मुम्तह सुल्तान को आज आज से मुम्तह सुल्तान तुमारे दिल तो क्या तुमारे ख्याल भी अपने दिल में नहीं आने देगी यक लक्त उटकर वो आलमारी के जानी बढ़ी साइट की कबट से इसने हाशिर की तमाम यादों को बाहर निकाला परफ्यूम की खाली बोतल, एक वालेट, शर्ट इसकी मुस्कुराती तस्वीर इसका लाइटर, तमाम तर चीजे जो एक कौने में इसने सबसे चुपा कर रखी थी बाहर निकाल कर वाश्रूम की जानी बढ़ी, तमाम तर चीजों को इसने वाश्बेस इन में फेका लाइटर को हाथ में थाम कर एक नजल तमाम चीजों पर डाली, इसने गहरा सांस लिया शर्ट के एक कौनर को आग लगा कर वो वही खड़ी, अपना वजूद जलते हुए देखना चाह रही थी चीजों को आग पकरते देखकर जैसे जलते दिल पर नर्मी की फुवार पड़ी थी आज मैं अपनी तमाम तर महबत, और फदारी, दुख, दर्द इस आग की नजर करती हूँ मुंतार सुल्तान का दिन आज से पत्थर हो गया, ऐसा पत्थर जिसे अब कोई नहीं तोड़ पाएगा हाचिर अली हमदानी की तमाम तर नफरत आज इस आग की नजर हो चुकी है आज ये आखरी मातम था जो महबत के नाम पर मैंने मनाया है एक एहद भरे लहजे में कहती, उम मू सकती से रगड़वा कर वाश्रूम से निकल कर अलमारी की जानी बढ़ी अपनी जिन्दगी का फैसला वो कट चुकी थी, इस शादी के लिए इसने आख आठ जामी भरनी थी अपने प्यारों को मजीद तकलिफ दे कर वो अजियत का बास नहीं बन सकती थी रॉकिंग चेर से टेक लगाए वो गहरी सोच में गुम थे मुंतहा को ये हकीकत वो बहुत पहले बताना चाहते थे लेकिन डर था के मजीद तकलिफ इसकी जान ही ना ले जाएं ये हकीकत वो पिछले छे माहा पहले ही जान चुके थे लाडला पोता इनका लाग नफरत सही लेकिन एक गहरा रिष्टा था दोनों के दर्मियान तीस साल इनकी महबबत की चाहों में रहा था इसकी जानी से बारहा लापरवाई बरतनी चाही लेकिन दिल था के बस इसकी फिकर में हलकान छे माह पहले अपने खास आदमी के जरिये जो के लाहर में ही मुकीम था सारी मालूमात इसी ने अगजान को दी थी हाशिर की मुन्तहा से नफरत की वज़े भी इन्हें समझा चुकी थी तस्वीरों का भी उन्होंने पता करवाना चाहा लेकिन इनके हाथ में कोई सुगोत बाकी नहीं रहा था वन्हा उस गुनेगार का चहरा भी सामने आ जाता आज भी मजबूरां वो सारी हकीकत मुन्तहा को बता कर इस वक्त बेहाल बैठे थी मुन्तहा की जिन्दगी को सुधारने के लिए उन्होंने कोई न कोई कोई कदम उठाना ही था और वो कदम आज उठा चुके थे दर्वाजे पर हुई दस्तक ने ने मतवज़े किया हलकी सी आवाज मुन्होंने आने वाले को इजाज़त दी थी सहय लिबास मलबूस मुन्तहा सुल्तान थके हा कदमों से अगाजान की चेर तक आई थी मुझे आज आपके फैसले से कोई अतिराज नहीं है आगाजान मुझे रिश्टा मनजूर है लेकिन मेरी एक शर्त है आगाजान जानते थे वो जरूर आएगी लेकिन इतनी जल्दी आएगी इसका अंदाज़ा नहीं था ना जाने अब तकलीव दर्द का कौन सा जर्या तलाश किया था जो इतनी जल्दी मान गई थी मैं जल्द जल्द शादी चाहती हूँ कोई फालत और रसम नहीं होगी कोई खास तैयारी नहीं होगी सब कुछ सादगी से होगा मेरे साथ जाने वाला सारा सामान सादगी में लिपता होगा निकाह का तोड़ा भी सादा होगा और मेरी हक्कत इन पर वाज़े कर दीजेगा कि मैं एक सयाबख्त लड़की हूँ जिसकी किसमत में सब कुछ हार नहीं लिखा है कल को अगर कोई सयाबख्ती इनके हिस्से में आई तो मुझे इल्जाम मत दीजिए क्योंकि मैं अपनी मनहुसियत अच्छे से जानती हूँ आप अपने आपको जो तकलीफ देना चाहती है दे दीजिए क्योंकि हमारी नर्म दिली हमारी हमदर्दी आपको नहीं वदल सकती रहे गई सयाबख्ती की बात वो हकीकत हम इने बता चुके है इस बात पर इने कोई एतिरास नहीं है और इनका भी शादी का सादगी से करने का ही रादा है मजीद शरायत से भी हम इने आगाह कर देंगे और अगर मजीद तकलिफ का कोई सरिया बाकी है तो वो भी हमारे इस तड़कते दिल को दे दीजिए मुन्ताह इनका जवाब सुनकर तड़की लकिन वजाहर सकत ही रही अपनी शरायत तो आप बता ही चुकी है लेकिन एक शर्ट हमारी भी है हर चीज सादगी में होगी हर काम सादगी से होगा लेकिन आपको लेबास गाजान सिद्धी की पसंद का पहनना होगा ये इनकी छोटी सी खौईश है जिसका हैतिराम हम पर लाजिम है और हम चाहेंगे कि ये शर्ट आप हमारी मान ले बाकी हम आपकी मान लेंगे गाजान सिद्धी की लबों से हलके से नाम निकला और वही कई मादू हो गया जितना वो रंगों से बशना चाहती थी लग रहा था रंग खुद अपना तसलु जमाने के लिए बेताब है माते पर बल नुमाया हुए लेकिन जबत की इसने हामी भरी मुझे मन्जूर है चनल अलफाज कहती वो कमरे से निकलती चली गई वो सोच चुकी थी कि इसने क्या करना है गाजान सिद्धी की को नफरत पर कैसे मजबूर करना है हर फैसला वो ले चुकी थी लेकिन शायद किसमत ने भी इसके लिए कुछ अलग सोच रखा था कैफे नाइन फायू में बलेक सकाफ को इर्दगित लपेटे आँखों पर सेया किलासिस लगाए बेल बॉटम ट्रॉजर के साथ शॉर्ट शर्ट पहने वो अरिवा के इंतिजार में थी इर्दगित से चौकना भी थी कि कोई यहां आ ही ना जाए हाशर रहम काम के सिलसले में दो दिन के लिए इसलामाबाद गया था कल घर होने की वज़े से वो मिल नहीं पाई लेकिन आज वो हाशर के जाने के बाद यहां आई थी कुछ दिर में जिंस, कुर्टा में मलबूस अरिवा, सया हिजाब में चेहरे को कवर किये, जावेरिया की जानी गाई इसको वो हाथ के शारे से अपनी जानी मतवज़ कर चुकी थी वन्ना इसकी हुलिया की वज़े से अरिवा उसे पहचानी ना पाती हाथ मिलाकर वो चेयर पर बैठी और जवेरिया की जानी मतवज़ ही जिस हुलिया में उसके सामने मौजूद थी कैसी हो तुम और यह तुमने क्या हुलिया बनाया हुआ है सब ठीक तो है जवेरिया तुम्हें मैं सब बताऊंगी लेकिन तुम्हें भी बदले में मेरी एक मदद करनी होगी हाँ मेरी कोशिश तो होंगी कि मैं तुम्हारे काम आ सकूँ लेकिन तुम पहले सचाई बताओ एक नजर इसके जानी डाल कर जवेरिया ने बेसाखता हाथ मसले थे धीरे धीरे सारी तफसिल इसके गोश गुशार करके जवेरिया ने इसके होश उड़ाए वाट? पर ये सब क्या तुमने अपने घरवालों को सारी तफसिल नहीं बताई? नहीं शायद यकी नहीं था खेर ये सब छोड़ो मुझे लाइबा खान के बारे में बताओ मुझे बताओ कि वो हाशिर से क्यों मिलना चाहती थी जविरिया के लहजे में अलग सी बेचेनी थी जैसे अरीबा ने भी महसूस किया देखो जविरिया मैं पांच साल से इनके आफिस में काम कर रही है सर बहुत अच्छे है और उन्होंने हमेशा मेरा ख्याल रखा है अगर मैं इनके साथ गज़दारी करूंगी तो ये जादती होंगी सवरी में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती अरीबा हैंड बैग उठाकर उटनेगी वाली थी जब जविरिया ने इसका हाथ थामा देखो अरीबा मैं सब कुछ नहीं करना चाहती थी लेकिन हाशिर की बेयतिनाई मुझे मजबूर कर रही है कि मैं उनकी सचाई जानू तुम शायद हमारे तालुक को नहीं जानती उन्होंने निकाह तो कर लिया है लेकिन नजाने कभी निकाह तूट जाए इसकी खबर मुझे भी नहीं है पिलिस तुम मेरी मदद कर दो मैं तुम्हारा यह अहसान कभी नहीं भूलूँगी अरीबा जैसे सारी बात पल भर में समझी अजबात में सरिला कर इसने बात की शुवात ही की थी कि एक मवाली से हुलिया में शक्स वहां आया जवेरिया मुकाबल खड़े मवाली से हुलिया वाले शक्स को देखकर जवेरिया चौंकी ए तू जवेरिया है ना जवेरिया का इसके मूँ से अपना नाम सुनकर रंग एकदम उड़ा अरीबा भी इसका हुलिया देखकर सहमी पहचाना नहीं मुझे बोलना तू जवेरिया है ना तू तू कौन हो जवेरिया के मूँ से तूटे अलफास निकले ए मैं तेरे मामू का बेटा दोल गई क्या मैं जमाल जानती है ना तेरा मंगीतर जवेरिया की हलात मजीद बुरी हुई जवे चलो चलो अरीबा यहां से चलो अरीबा का हाथ पकर कर इसने वहां से निकलना चाहा लेकिन जमाल की मौझूदगी ने नाकाम बनाया जस्ट शेट आप, जाने दो मुझे, हाथ से दूर धकेल कर वो अरीबा को थामे तेजी से निकलती चली गई, ए, बात तो सुन ले, अंग्रेजी में खट पट मत कर, एक नज़ा इसने अरीबा पर भी डाली, जो फटी आँखों से उसकी कारवाया देख रही थी, जमाल इसके कौन था, और खुद को तुम्हारा मंगे तर क्यों कह रहा था, अरीबा को अब जवेरिया कुछ मश्कूख लगी थी, यह मेरे सौधेल मामू का बेटा है, इसने घटिया इज़ाम लगा कर, निकाह करवाया था, जवेरिया मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं करूंगी, अरीबा का चहरा जब्त से लाल था, पर प्लीज, ऐसे मत कहो, जवेरिया ने इलतिजा की, भाई, रिक्षा रोके, रिक्षा रोकने का इशारा करके उतरी थी, और चन्द नोट इसकी जानी पढ़ा कर, वो मजीद जवेरिया की सुने वहां से जा चुकी थी, जवेरिया महस पेच उताब खा कर घर की जाने बे रवाना हुई, अज जो भी करना था, उसे सब कुछ खुदी करना था, हमदान, अगर मैं तुम्हें परसू यहां आने का कहूं, तो क्या तुम आओगे, गाजान की कॉल देकर इसने खुशगवारियत के संग, फोन उठा कर कान से लगाय गाजान के गर मतवक्त सवाल ने हमदान को चौंका दिया, गिलास को हाथ में थामे, जो आकरी घूंट लेने वाला था, गाजान के सवाल पर दिल में अजीब सी बेचानी महसुस हुई, खैर तो है भाई, आप ठीक है, मौम तो ठीक है, हमदान की बेचानी पर मुस्कुराय हाँ, सब ठीक है, बस तुम्हारे लिए एक सर्प्राइज है, यकिनन तुम्हें ये सर्प्राइज पसंद भी आएगा, भाई सज बताएं, क्या हुआ है, हमदान ने दोबारा सवाल दोराया, अगर बता दिया तो सर्प्राइज किस चीज़ का होगा, बहरे हाल, तुम्हें भाई सचाई तो नहीं जान गए, नहीं, भाई कैसे जान सकते है, अगर जान लेते तो उसी दिन, पूछते, आकरी घूट मूँ में उडेल कर इसने गिलास टेबल पर पटखा, और खुद बालों को मुठी में जकर कर रिलेक्स होना चाहा, कुछ देर बाद अपनी हालत पर याद आया, जो वो हाशिर को बताना भूल चुकी थी, वो हाशिर ये कल आया था, मुझे आपको बताना याद नहीं रहा, किसी गाजान सिद्धी की रिसेप्शन का कार्ड है, क्या आप जानते हैं उन्हें, काफी साइट पर रखकर उसने हाशिर की जाने देखा, गाजान क बी आँखों में चमका था, कार्ड को रखकर वो वाकी पूल चुकी थी, काजान का नाम सुनकर ही माथे पर बल नुमाया हुए, इसकी हमत कैसी ही मुझे कार्ड बेजने की, कार्ड को इसने एक जानी फेकना चाहा, लेकिन कुछ सोचकर उसने कार्ड ओपन किये, इसमें ना फेका, ये कार्ड डस्बिन में फेक देना, और अब मुझे जिस्ट्रब मत करना, सर्द लहजे में कहे कर वो कौफी कमक, हाथ में थाम कर स्टड़ी रूम में दाखिल हुआ, जवेरिया ने कार्ड को संभाल कर एक जानी रखा था, गाजान सिद्धी की को अच्छे से जानत और दुलहन की दरा सिद्धी की विला, हमदान को कुछ गलत होने का इशारा दे रहा था, कंदे पर बैक डाले, फुलाउंज के बीचो बीच खड़ा था, जब खान समा ने आकर उसे सलाम किया, आप आ गए हमदान बाबा, कैसे हैं आप, बुआ ने धीमे लहजे में पूछ रहा था, बुआ से क्या पूछ रहे हो, मैं बताता हूँ, सीडियोस उतरते का अजान ने भारी पुट जोश आवाज में कहा, अपनी शांदार प्रसनेलिटी के संग वो सीडिया उतरता, हमदान के पास आया और सक्तिसे से बाहों में भीचा, हमदान ने भी गरम जोशी का म वही हुआ, हमदान की गिरफत एकदम धीली हुई, लेकिन गाजान अपनी खुशी में ये महसूस ही नहीं कर पाया, वाट भाई, या आप क्या कह रहे है, कब, और कैसे, ये कैसे मुम्किन हुआ, सब बताओंगा लेकिन इस वक्त तुम्हें ड्रेस्ट की जरुरत है, और कल निकाह की रस्म है, कोई फालतो फंक्शन नहीं तुम जानते होना, मुझे शोर शराबा बिल्कुल नहीं पसंद, इसलिए सब साथगी से होगा, इसलिए ज़्यादा टेंशन ना लो, कि तुम कोई तैयारी नहीं कर पाए, तुम्हारा ड्रेस, तुम्हारी एक एक चीज, मै और्डर कर चुका हूँ, फिलाल तुम मॉम से मिलो, जो उपर तैयारियों में विजी है, मैं जरा एक इंपोर्टन कॉल अटेंड करके आता हूँ, कंदे पर थबकी देकर वो बाहर की जानी बढ़ गया, और हमदान सिद्धी की जान शायद अपने साथ ले गया, लाउंज म ये आज जलती आग को कम नहीं कर पाया, बोतल को इसने जोर से जमीन पर फेका, और फोन के जानी बढ़ा, शानी का नंबर डायल किये, उसको काँखों से उसके कॉल उठाने का मुंतजर था, चेहरे के तमाम आसाब तने हुए थे, शानी फोन उठा, वनना आज तेरा कतल कर रोकनी है, हाँ भाई की शादी नहीं होगी, हमदान को जुनोनी पन शायद इस पर बुरी तरह हावी हो चुका था, मैं उस लड़की को जान से मार दूँगा, वो मरेगी मेरे हाथो, उसकी इस घर में मेरे भाई की जिन्दगी में कोई जगे नहीं, बालो को जकर कर वो जम संभाले, चेहरे पर जबरदस्ती, मुस्कुराहाट दारी किये, वो उठा था, कुछ नहीं भाई, वो बस मुबाईल नीचे गिर गया था, वही सेट करने में बिजी था, ओके, चलो, आओ, खाना खाते है, एक साल, दो महीने बाद आकिर तुम वापस आए हो, तो एक जिनर तो बनता है, जी भाई, चलें, वनना कल तो भावी भी आ जाएगी, फिर हमें पूछने वाला कोई नहीं होगा, हमदान का लहजा यकदम बदला था, वो शक्स शायद अपने हवास काबू में रखना जान गया था, ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम्हारी मेरी जिन्दगी में हमेशा खास एहमियत रहेगी, जी भाई, जानता हूँ, और अगर ऐसा ना भी हुआ, तो मैं अपनी जगे बनाना चानता हूँ, भावी की थोड़ी सी जगे पर मैं काबिज हूँ, इसका अंदाज मुझे अच्छी सी तरह है, हमदान ने बजहर आम से लहजे में कहा, लेकि उस लड़की को इस घर में लाकर बदनाम सरूर कर सकता था, आकिर आज वो दिन आ ही गया था, मुझे जब आप इस कमरे में आबाद करने आ रही है, वो जाहर रोशन कमरा, अंदर से वीरान है, जिसे आबाद आपके वजूद की रोशनी करेगी, आईने के आगे खड़ा, बलेक शरवानी मलबूस, कॉलर के बटन बन किये, मुंताह को सोच रहा था, जैसे जैसे वक्त करीब आ रहा था, गाजान का दिल बेचैन हो रहा था, नजाने ये क्या अनोका एहसास था, चार्ज रोम रोम में बस चुका था, रोम का दर्वाजा खोले हमदान तेजी से अं उट लेने वाले थे, भाई, देर हो रही है, छे बच चुके हैं, और एक घंटा सफर में लग जाएगा, जल्दी चलिए, हमदान अंदर आते ही, शुरू हो चुका था, काजान के मुड़ते ही हमदान चौका, सया शेरवानी के साथ, सया शलवार पाउं में मैचिंग खुस मुझे अंदाजा नहीं था, ये शर्वानी शायद आपके लिए ही बनाई गई है, गाजान मद्धम समस्कुराया, तुम अब ज़्यादा तारिफ कर रहे हो, नो भाई, आप लगी बहुत प्यारे रहे हैं, खैर जल्दी चलिए, देर हो रही है, हमदान ने आगे बढ़कर गाजान के सर पर किला दुरूस्त किया, और उसे लिए कमरे से बाहर की जानी बढ़ा था, गाजान के साथ समरीम बेगम थी, हमदान अपनी सया सिविक में अपने चन्दोस्तों के साथ मौझूद था, जिसमें शानी सबसे अवल नंबर पर था, फिलाल इसने शानी को कुछ नहीं कहा, लेकिन दिल और दिमाग में वो खिचरी अच्छी तरह पका चुका था, लेकिनन, शादी के बाद छानी की दुर्गत बनने वादी थी, सुर्क, अंग रखा, फ्रॉक के साथ चूडीदार पाज़मा पहने, वो शीशे के आगे खड़ी, हार सिंगार में मगन थी जब आफाग जलत में अंदर आया, लेकिन मारिया को बिना डुपटे, शीशे के आगे खड़े देखकर, चौंका यो ड्रेस वही लेकर आया था, मारिया ने काफी वाल, वो अविला भी किया, कि इतना फैंसी ड्रेस नहीं पहनेंगी, लेकिन आफाग की एक घुरी ने इसक जोड़े में हसीन लगेगी, लेकिन इतना यकिन नहीं था, तो इस हद तक प्यारी लगेगी, इसकी नाजुक कमर तो तवज़े खींच रही थी, गहरे गले से इसकी नाजुक पुष्ट वाज़े थी, आफाग को न जाने क्यों, वो गहरा गला बुरा लगा, मारिया जो ख कुछ बावर करवा रही थी, पंदों से थाम कर उसने मारिया का रुक शीशे के जानिक किया, और बाजु इर्द गर्द हिमाइल किये, इसकी कुर्बत में मारिया की आँखों में नमी चमकी थी, नानिगा की रात याद आई, जब आफाग की खनकती आवाज, खुशी से निकल रही थी, बालो को खुला रखना, पुश्ट का एक हिस्सा भी नज़र नहीं आना चाहिए, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, उसकी धंकी आमेज लहजे को सुनकर वो सहमी, बरश पकड़ कर बालो को सुलजाए, इसने पुश्ट पर बालो के आपशार को बखे चला गया, आकरी लौासमात मकमन की वो जल्दी से बाहर की जानी बढ़ी, जहां आज मुंतह सुल्तान की किस्मत बदलने वाली थी, बिना महंदी से सजे हाथ, हलका फुलका मेकप की, वो बैट पर एक जानी पत्थर की मुरत बन कर वैठी थी, जो सुनहरी ले बास गोया, आज मुंतह सुल्तान के वजूद पर सजकर हसीन तरीन हो चुकर था, बिटेशन के लाक असरार पर इसने अपने आपको ज्यादा सवारने की अजासत नहीं दी, एक साल बाद, चेहरे पर मस्मी हुस्न रगवातिस का दिल बारहा, रोया तर्पा था, लेकिन आज इसने आंस थी कि उसे जूबिया वेगम के आने का पता ही ना चल सका, लाउंज में कहका हो कशोर, मुंतह सुल्तान के आसाप पर बैंक की मानिन लगा था, वो सोच चुकी थी, कि अब इस घर में दोबारा कभी नहीं आएगी, हर तकलीफ, दर्द, अकेली सहेगी, अपनी मुश्किलात वो खुद बढ़ाएगी, बेहिस हो चुकी थी मुंतह सुल्तान, और ये बेहिसी शायद मुंतह सुल्तान को पागल कर देने वाली थी, माशायला, मेरी बेटी बहुत प्याली नग रही है, विल्चेयर थामे, आफाग के साथ सुल्तान अली अंदर दाख खिलूए, मुंतह अली का कामता हाथ मुंतहा के सर पर मौझूद था, इस लम्स को महसूस करने के लिए उपूरे एक साल से तड़प रही थी, अब्बू, अपनी नादान बेटी को माक कर दीजेगा, जो एक रिष्टा नहीं निभा पाई, मेरी वज़े से आप इस हाल तक पहुँचे, ये मे अखों से नहने मोती नमुदार हुए, बस मेरी एक बात का भन रखना, अपनी सच्चाई, अपने शोहर से छुपा लेना, भूल जाना, इस घर की तमाम बीती बातें, सुल्तान अली ने गोया धमाका किया था, सुन्ता सुल्तान के वजूद पर, नहीं, एकदम उन्तार पी लेकिन मुंतार ने आगे बढ़ कर, उनका हाथों को थामा, और इनके हाथ पर अपना माता ठिकाया, मुझे मनजूर है अबू, मुझे हर शर्ट मनजूर है, लेकिन आप ये हाथ बबारा मत चोड़िएगा, मुंतार का जवाब सुनकर आगे बढ़ कर, उन्होंने माते पर म महर महबत सबत की, आफाक ने भी आगे बढ़ कर मुंतार को खड़ा किया, और बेसाफता सीने से लगाया, मुंतार की हिचकी बनी थी, मैं जानता हूँ, इसे एक सान में तुमने बहुत तकालीब देखी है, और जाने अन जाने में वज़े भी, मैं ही रहा हूँ, लेकिन हो प्रतिचा सुनकर आफाक की आँखों के सामने मारिया का सरापा गूमा, और इसने बेसाखता अजबात में सर इलाया, ओके, अब रोना दोना खत्म, अब एक घंटा हम चारों मिल कर गजारेंगे, यगदम आफाक में आँसु साफ किये, मुंतार को बैट पर बिठाया, और आफाक सर पर अलविदाई बोसा दिये, सुल्तान अली को लिए नीचे के जानिब बढ़ गया, मुंतार सुल्तान को भी शायद कुछ वक्त मजीद अकेले गुजारने को मिल चुका था, या फिर शायद ऐसा था कि मजीद मातम करना बाकी था, गोल्डन लहंगा पहने, लाल तबा दिल मर चुका था, जजबाद चिकना चूर हो चुके थे, इस वक्त वो एक खाली रूह की माने थी, जूबिया बेगम के हाथ पर दबाव डालने से, वो होश की दुनिया में वापस लोटी, एक नज़र जूबिया बेगम की जानिब डाल कर, इसने खाली खाली, दिल सचे जजबात के संग हां कहा गया था, एजाब कुबुल के बाद समरीन देगम आगे बढ़े गाजान की कले लगी, हमदान का चहरा इस वक्त सर्द सपाट था, खुशी की रमा किसके चहरे पर मौजूद नहीं थी, लेकिन डस में दुनिया भी तो निभानी जरूरी थी, क हमदान का चहरा मजीद सपाट हुआ, दुलहन का चहरा इसने देखना चाहा लेकिन सोक निकाह कर उपटा, इसका चहरा चुपा गया, गाजान ने आगे बढ़कर मौज़ा का यख बखसता, हाथ थामा था, हाथ को थामते ही गाजान को गया, सुकून की एक अनोखी लहर लगकी से जानी पहचानी लगी लेकिन याद करने पर भी वो उसे याद नहीं कर पाया, तो इसका चहरा कहा देखा था, सर जटक कर वो गाजान की जाने मतवज़ हुआ, तो सीधा बैठा आगाजान से बातों में मसरूफ था, हमदान का इन सबसे दिल उचाट हो रहा था, मौम कब तक निकलना है, रात हो चुकी है, मज़िद मैं नहीं रुख सकता, इसकी बेसारियत में समरीन बिगम को चौंका दिया, आख के इशारे से उसे रुखने का कहा, गाजान को इशारे दियो वो अगजान की जानी बाए, और इनसे रुखसती की अजाज़त चाही, कु अधर दिल के संग सबसे मिली, और गाजान के साथ गाड़ी में बैठी, गाजान के पहलों में बैठती मुन्तहा सुल्तान की जान हवा हुई थी, और जब जवाब दे गया, आँखों से आँसों बहे थे लेकिन किसी की आमानत बनकर वो अब खियानत की हगदार नहीं हो सकत का वेलकम नहायद शानदार अंदाज में किया गया था, लेकिन उसके मुर्दा दिल में शायद कोई एहसास बाकी नहीं था, जो उसे कुछ भी खास महसूस नहीं करवा पा रहा था, लिदार का हक तो पहले मेरा है, तुम क्यों देखना चा रहे हो, काजान की जैक्ती आवा सुनकर मुंता सुल्तान एकदम कांपी थी, बाबी किसकी है भाई, हमदान ने अबरू उचका कर कहा, अफकोर्स तुम्हारी काजाने दूबदू कहा, तो पहला हग भी मुझे ही है, हमदान ने आगे बढ़ कर गुंगा तुलता, पल भर का काम था, और हमदान चौंका था, चहरे की जबरदस्ती की मुझकुशगवारियत एकदम तुल्की में बदली, आँखों के गोशे तेजी से सुख हुए, मुकाबल के चहरे देखकर उसे थपड याद आया, और खून में गोया शरारे डोडे, जिस लड़की को नगर नगर ढून रहा था, जिसकी बरबादी दिल था कि बस किसी तरह उसे उस तड़की को शूट कर दे, इतना बड़ा जटका, इतनी तुल्क हकीकत इसके सामने आई थी कि सब कुछ बरदाश्ट से बाहर हो रहा था, तुम एकदम हमदान की मुझ से निकला, क्या हुआ हमदान, तुम जानते हो इने, गाजान भी हमद तो जाना है भाई, भाबी की हैसियत से मेरे घर में आई है, मुंताहा ने हैरत से हमदान की तरफ देखा, उसके काया पलट पर वो हका बका रह गई, हमी, तुम भी ना, मुझे लगा तुम जानते हो, गाजान के सवाल पर पुरसरार सा मुस्कुराया, मौम मैं आता हूँ, एक कॉल करके गाजान बाहर की जानिब एकदम बढ़ा, हमदान तेजी से गाजान की जगे पर आकर बैठा, और मुंताहा एकदम सिम्ती, भाबी जी, एक रस्म तो बाकी रह गई है, क्या ख्याल है मौम, वो भी ददा की जाएं, हमदान ने अबरो उचका कर समरीन बेगम की जानिब देखा, कौन सी रस्म बाकी है हमदान, समरीन बेगम ने भी हरानगी से हमदान की जानिब देखा, अरे मौम, वही रस्म, इसमें देवर घुटने पर हाथ रखकर, नेग मांगता है, मुंताह सुल्तान की तेवरी चड़ी थी, इसकी बात सुनकर, ओ हाँ, ये रस्म कुछ को मैं आपको रहने नहीं दूँगा, हाँ, रोने के लिए ये कंधा मैसर रहेगा, अपने कंधे को सहला कर इसने अपनी नजरे मुंताह के वजूद में गाड़ी, मुंताह को अजीब बेचानी ने गहरा, एक दमो अपने आप में सिम्टी, और समरीन बेगम के आने की दूआ की थी, तबी काजान के साथ समरीन बेगम भी अंदर आई, मुंताह ने शुकर का कलमा अदा किया, लेकिन शायद अभी एक इम्तिहान मजीद बाकी था, नीचे बैठकर इसने मुंताह के गुटने पर बाजू रखी, काजान सिद्धी की बेसाखता मुस्कुराया, भ फिलवक किसी को अपना नहीं समझ सकती थी, मुंताह बेटा, देवर को नेक दो, समरीन बेगम जैसे इसकी मुश्कर समझी थी, मुंताह ने बिना नोट गिने, सारे के सारे पाउच में से निकाल कर हमदान की हाथ में रखे, और घुटनों को ढटका, गयो से हटने का इशार कराती ही, कंदे पर हाथ रखकर उन्होंने हमदान को उतने का इशारा किया, एक दम गुटने पर दबाव डाल कर उठा था, और शैतानी मुस्करहाट के संग मुंताह की जानिब देखा, समरीन बेगम ने मुंताह को खड़ा किये, घुंगर चहरे पर बराबर किये, रोम के जानिब बड़ी थी, एक इम्तिहान से निकल कर मुंताह सुल्टान एक और इम्तिहान में डाकिल होने वाली थी, काजान भी बेसाफ़ता उपर के जानिब बड़ा जब हमदान ने कंदे पर हाथ रखकर से रोका था, काजान भी उठकर मुंताह के जानिब बड़ा था, लेक पिर देर दोनों भाई बाते करेंगे फिर छोटी सी छोटी पार्टी करेंगे हमदान का शरारत आमेज लहजा का असान को सारी बात समझा गया बाते तो मैं तुमसे बहुत करनी है लेकिन आज मेरी बीवी की बारी है जो कमरे में मेरा इंतिजार कर रही है और मुझे रोकने का कोई सॉलिड बहाना बनाओ इस छोटे मोटे बहानी मुझे आज नहीं रोक सकते जवाबन गाजान ने कहकर एक पंच इसके कंधे पर मारा था हमदान को एकदम शदीद जलन का एहसास हुआ लेकिन बजहरों मुसकराते गाजान के गले लगा भाई यू आर ग्रेट आई दूर होने लगा बाबा के बाद मेरे लिए तुमसे बढ़कर कुछ नहीं है मेरे भाई मेरे दिल का एहम हिस्सा हो तुम आइंद अगर ऐसे मरने की बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा कंधों से धाम कर गाजान धंकी आमेज लहजे में कहा जी जी भाई हमदान ने की दायत करता उपर की जानी बढ़ाता जहां वो दुश्मन जा उसके इंतजार में बैठी थी चहरे पर महबत की महर सजाएं वो दर्वाजे के आगे रुका और दुसरे जानी हमदान के चहरे पर नफरत आमेज तासुरात नमुदार हुए मुंतहा सिल्तान दो दो जुम त से में आ चुके हैं एक गाल पर थपर मारा था और दूसरा जुम भाई की बीवी बन कर आई हुमेदे आज से ही तयार हो जाओ मेरे भाई की जिन्दगी से जाने के लिए और अपनी बर्बादी के लिए क्योंकि ये हमदान सिद्धी की तुमें बहुत भयानक वक्त देने व महसूस हुआ जिसमें कुछ देर तक बन होने वाली थी मुंतहा को अपना सांस वक्त गजरने के साथ साथ मद्धम होता महसूस हुआ दिल चाहा यही से लोट जाए और ऐसी दुनिया में गम हो जाए कि वापसी मुम्किन ना हूँ पुछ तपर समरीन बेगम का हाथ रखना से होश की दुनिया में वापस लाया कदम बढ़ाओ बेटा समरीन बेगम की जानीब इसने खाली नजरों से देखा समरीन बेगम का मस्कुराता चहरा इसकी हिम्मत बना और इसमें कदम बढ़ाए तरवाजा खोल कर वांदर आई यह कदम मुम्तहा को लगा कि वो किसी और द कर गया कमरे की खुबसूरती किसी आला इनसान के जौक का पता दे रही थी हट जानी बिखरे गुलाब और बैट की साइड पर मोधी और गुलाब की खुबसूरत लगया बैट के गिर्द एक हौला डाले हुए थी कमरे के इससे में थोड़े से फासले पर एक एक वाइट क् रोशनी माहल को रूमान परवर बना रही थी बैट के करीब लाकर इसमें उन्होंने उसे दर्मियान में बिठाना चाहा लेकिन मुंतहा के इंकार ने उनको रोका नहीं आंटी मैं किनारे पर ठीक हूँ बजित आके नहीं बढ़ सकती समरीन बेगम के जहरे पर एकदम अदा मेरा मंगी तर्वी ऐसे ही मुझे निकाह की रात चोड़ कर भागा था गाजान के बाबा ने बजाहर को मुझे अपना लिना लेकिन उनकी बद इत्मिनानी ने तमाम उमर उन्हें भी और मुझे भी बेसकून रखा वक्तिये साथ आंगे तो बढ़े लेकिन महबत शायद लेकिन अगर उसे सचाई पता चली तो तबाही हिस्से में आएगी वक्त की गुजरने के साथ ये सचाई मैं उसके गोश गजार करूंगी लेकिन इस वक्त खामुशी हर मामले का हल है उमीद करती हूँ आप मेरी बात को समझोगी एक मा की फर्याद समझ लो या फिर एक हु में बन चुकी थी मजीद इर्टजाओं का वो क्या करती दीमे से सर अजबात में हिला कर इसमें समरीन बेगम के चहरे पर एक मिनान बिखे रहा मुझे यकीन था आप मेरी बात का मान रखोगी मेरा बेटा बहुत अच्छा है और इसा मैं नहीं कहती इसके औसाफ कहते है और से निकली थी मुंताह सुल्तान के पास शायद कोई जवास बाकी नहीं रहा था क्यों काजान सिद्धी की को सचाई बता कर गुनहा की मतहमिल होती समरीन बेगम के कमरे से निकलते ही मुंताह की हमत जवाब दे कर इनकी बाते अब भी तिमाग में गुंच रही थी पैट से प गुलाबों के खुश्बू मुंताह के आसाप पर भारी वजूद की तरह च्छा रही थी नहींगा संभाले उबैट से उटने ही लगी थी किलित की आवाज से दर्वाजा खुला और उचा लंबा खुश्बूओं में पसा वजूद अंदर दाकिल हुआ मुंताह बेसाखता बैठी थी कमरे के डीम लाइट गुलाब की लड़ियों और कुछ रुमान परवर माहुल में वो अब तक गाजान सिद्धी की कर चेहरा नहीं देख पाई थी मुंताह के हातों में नमी पूटी दिल नहीं से गाइब होना चाहा लेकिन फरार शायत मुम्किन नहीं था झालत पेचैन होने लगी वो यहाँसे भाग जाना चाहती थी क biscuit को फना कर देना चाहती थी की बोलती नजरों से फजर हो जाना चाहती थी काजान सिद्धी को वह इक जल्दी अपने करीब आनेych देना चाहती थी मैं चेजग बुक्स इठान बढ़कर हलका सा हाथ ना पुर मद्धम आवाज काजान के कानों तक पहुंची इसकी मधर भरी आवाज काजान के कानों में रस खोल रही थी जी बिलकुल लेकिन पहले जी भर कर देख तो लेने दीजिए फिर चेंज भी कर लीजे का इसका हैतराम भरा लहजा सुनकर मंतहा एकदम हैरान हुई हाथ को पीछे की जानी खीज कर उसने मंतहा को पास बिठाया लच के लिए डाल की तरह मंतहा इसके पहलों में नराज हुई उसका लम्स मंतहा के वजूद को दहकती वी आग में धकेर रहा था मेंधी नहीं लगाई आपने बिना इसका चहरा देखे हाथ को थाम कर इसने सवाल किया जिस सवाल से वो बचला चाहा रही थी वही सबसे पहले किया गया अलरजी है मेंधी से पहला सवाल गाजान ने किया और पहला ही जूट मंतहा ने गड़ा हाथ के नर्माहट को महसुस करते इसने पुष्ट पर उंगली फे दी कोई बात नहीं कल ब्यूटिशन इस्पेशल मेंधी ले आएगी मुझे यहाथ मेंधी से भरे देखने है गाजान के जवाब पर वो चौंकी यानि इसके पास हल मौजूद था एकदम मुझे को रोना आया मेंधी से वो मना भी नहीं कर सकती थी मैं चेंज करना चाह रही हूँ मुझे ने दोबारा बात दोहराई यह पॉसिबल नहीं है काजान की गए मतवा का बात सुनकर मजीद चौंकी जी मूझ से बेसाखता निकला आज की रात ये मुम्किन नहीं है बीवी काजान की जूमाईनी बात और बीवी लवस उसे चौंका गया मुझे को अब तक वो अनुका शक्स लगा जो हर बात उल्टा जवाब दे रहा था क्यो पॉसिबल नहीं मुझे ने हिम्मत करके सवाल किया जी भर कर देखना चाहता हूँ फॉरन जवाब मतवक्त था हाथ अब भी काहसान के मजबूत हाथ में कैट था वेट आ मिनिट एक दम हाथ छोड़कर वो दूसरी जानिब आया मुंताह सुल्तान को अपनी जान बख्षी पर सुकून आया लेकिन ये इसकी गलत फहिमी थी दूसरी जानिब से आकर वो बैट पर टिट लिटा और सर्थ इसकी गोद में इस अंदाज से रखा कि मुंताह का चहरा बिलकुल वाज़ नज़र आए पल भर का काम था जो मुंताह सुल्तान की जान को हतेली पर ले आया मुंताह की नज़र भी इसके वजीह चहरे पर उठी उसके घने बाल भोरी आँखे और खडी नाग जो इसके खुबसूरती में इसाफ़ा कर रही थी मुंताह को एक होफसुरत तरीन मर्द लगा एकदम उसे अपने सोथ पर अफसूस हुआ और उसने रुख मुड़ा लेकिन गाज़ान ने उसके कोशिश नाकाम बनाई और रुख दोबारा अपनी जानी मुड़ा आज ये हक नहीं दूँगा कि आप नजर फेरे रास्ताने महबबत सुनाए बगर आज आपकी फ्राद मुम्किन नहीं है नुंताह की हालत गैर हुई जानती हैं मौल में देखा था आपको और ऐसा देखा कि उसके बाद किसी लड़की को देखने की तमना नहीं रही नजाने ऐसा क्या खास था आपने कि नजर ऐसे ती की के हट ही न पाई पुरा एक साल आपको तलाशा लेकिन कोई सुराख ना मिला मुझे लगता था आप कोई परी हो जो एक चलब दिखा कर गाइब हो गई और मैं एक दिवाना जो नगर नगर आपको तलाश कर रहा हूँ थोड़ी को शहादत की उंड़ी से उंचा किये और मुंतहा की सहर अंगेज आँखों में देखे अपनी महबर की दास्तान सुना रहा था मौल का सुनती उसे हमदान याद आया और गाजान के साथ की गई हरकत भी याद आई जग्दम नजर इसके चहरे की जानी गई और याद करने की कोशश की कि क्या यह वही शक्स है अपने ख्यालाद पर सच की महर देखकर वो लब दान्तों में दबा गई मौल की खामुशी को समझ चुका था जी मैं वही हूँ जिसे आपने हाथ से लानब भेजी थी काजान की सर्द आवाज इसके वजूद पर कपकपी तारी कर गई वो गलती काजान की उम्ली मौन्ता की होटों पर आँ ठहरी श्च नहीं बोलना बस मुझे सुनना एक और फरमाईश इसने मौन्ता पर जाहर की पर मुझे चेंज करना है मुकाबर की एक ही जिद्धी जिरे से इसने मौन्ता का सर जुकाया और एक इंच के फासले पर रोका मुन्ता की सांसे थम चुकी थी इतनी कुर्बत का वो तसवर भी नहीं कर सकती थी इसके आँखों में देखता वो इम्तिहान लेने के दर पर था आँखे नमगीन पानी उसे भरी और एक आँखों काजान के काल पर आका गिरा इससे पहले वो कोई गुस्ताखी करता और जट से सीधा हुआ और मुन्ता के रूबर रूब इठा इन आँखों को मैं दोबारा आपके आँखों में नहीं देखूंगा लहजा घमकी आमेस था दोनों आँखों पर लब रखकर वो सारे आँसों चुन चुन चुका था पहला लंस पहली कुर्बत और पहले ही वार में मुन्ताख को अपना आप हारता महसुस हो रहा था देरे से गालों पर लब रखकर उसे गोया गालों की सुरकी चुराई थी मुंताह सुल्टान की आज जान बाहर निकलने को वेताब थी अपने सारे फैसले से कहीं गुम होते नजर आ रहे थे एक दम पीछे होकर वो ओर्डॉप की जानी बढ़ा मुंताह ने यक गोना सुकून का सांस लिया लेकिन ये सुकून चन्लहों का था एक रेट केस हाथ में धामे वो मुंताह की जानी वापस आया भीरे से वो नीचे बैट चुका मुंताह ने देखा अपने पाउं समेटे लेकिन गाजान के हरकत ने इसकी कोशिश नाकाम बनाए मुदिखाई तो हो चुकी है अब मुदिखाई का इनाम देना तो मेरा फर्ज है पाउ हाई हील्स से आजाद करके इसने वो सफेद पाउ अपने गुटने पर रखे पेस में से एक मोटी सी चैन नुमा वाइट गोल्ड की पाउल निकाल कर इसने मुंताह की दोनों पाउं की जीनत बनाए पाउ पर इसका लम्स महसूस करके मुंताह सुल्टान की जान बेकाबू हुई इस पाउ का पाईल के साथ लिपटना मुंताह को एक रसी की मानिन लगा जिसे पाउ से बान कर इस रसी के सिरे को काजान की हाथ में दे दिया गया है और ये सिरा अब गाहमेशा पाउ खड़ा किया और बाजू कमर के गिर्द लपेटे एक जटके में वो इसके सीने के साथ लगी थी के उंचे कट के आगे वो एक गुरिया की मानिन थी गाजान ने एक दम इसका हाथ अपने दिल पर रखा बिना बोले वो शक्स आज सब कुछ बोल रहा था इन धर्कनों को महसूस करे बीवी ये आज मामूल से ज्यादा तेज है ये सर्द मौसम मेरे दिल में अंदे की महबद की आग जला रहा है ये दिल आज खुशी से पागल हो रहा है और शायद ये दिवाना आपको भी पागल कर देगा जानती है मैंने चान की तमन्ना की थी मैं नहीं जानता था कि मेरी खुश इतनी जल्दे को बूल होगी मुझे अब भी ये यकिन नहीं आ रहा कि ओ चान आज मेरी दस्तरस में आ चुका है मुझे आपको चुकर महसुस करने में दो कि आप मेरे करीब हो मेरी दस्तरस में हो मेरी रूह में खुल रही हो लबो को सहला इसमें मुझे नहीं जानती है आपको पाकर अब किसी सितारे किसी आस्मान किसी सितारे की तमन्ना नहीं रही मेरा चांद मुझे मिल चुका है और ये चांद ही मिरे लिए हर नेमत से बढ़कर है देरे से आगे होकर एक और बुस्ताकी किये वो मुंतह की जान को लबो पर ले आया था आज मैं इस चांड को छुना चाहता हूँ, महसूस करना चाहता हूँ, अपने अंदर समो लेना चाहता हूँ यह यकिन खुद को दिलवाना चाहता हूँ कि मुंतहा गाजान की हो चुकी है और गाजान मुंतहा का हो चुका है बैट पर लाकस नदीरे से पहलो में लिटायर अपनी हिसान में कैद किया साइट टेबल से लेम बुझाता हूं मुंता के खाली डूख की मानि वजूद पर पूरी धरा आबिस हो चुका था पूर पूर महबत की चाशली में डुबोकर वो मुंता की जात को मौतबर कर रहा था मुंता ने लाग दामन बचाया लेकिन गाजान की कुर्बत के आगे वो अब हार चुकी थी आँखों से बहते आँसों मुन्ता की हार के गवा थे जिने गाजान अपने हाथों से दोबारा मिटा चूका था उसकी कुरबत में बेगलती मुन्ता सुल्टान आज गाजान की मुन्ता बन चूकी थी रुकसाती के बाद और बागी काम देखकर कमरे में आई और आईने के सामें खड़े होकर एरी उतारने ही वाली थी कि आफाग की शाम वाली बात याद आई और इसका हाथ थमा राग का एक बच चुकत था लेकिन आफाग का कुछ पता नहीं था नीन आँखों में भर भर आई थी आज का ठका देने वाला दिन मारिया को बस अब सोने की ताकीद कर रहा था बैट पर बैट कर वा आफाग का इंतजार कर रही थी लेकिन आफाग के आने के दूर दूर तक कोई चांस नज़र नहीं आ रहा था नीन अब आँखों पर अच्छी तरह काबिज हो चुकी थी वहीं बैट क्राउन से टेक लगा कर वाँखी मून गई कुछ देर बाद दर्वाजा किलिक की आवाज से खुला मारिया गहरी नीन में जा चुकी थी सजी सौनी मारिया आद खुले मूँ के साथ आफा की दिल पर वार कर गई इसकी मासूम चहरे को देखता वो बैसाखता मुस्कुराया कर राती वहिद कर चुका था कि मारिया को इसके जायस हक से महरूम नहीं रखेगा अपनी महब्बत की दास्तान अपने जजबात सब बताएगा और अपने रवये की माफी भी मांगेगा मारिया को सोते देखकर उसे मायूसी ही लेकिन ये मायूसी पल भर की थी आँगे बर कर उसमे मारिया को बेसाखता बाहों में भरा और सली बाहर के जानिब बढ़ा उसमीन की वज़े से आंग तीरे से खुली लेकिन खुद को आफाक की बाहों में देखकर वो चीखी आफाक ये क्या है फोश काबो में आते ही चिल्ला आई थी आइस्ता चीखो अगर अगर जान उड़ गए तो मुझे मत कहना गिरने के डर से बाजू बेसागत इसने आफाक के गर्दन के गिद हायल किया थे चीखने के बारे में आफाक की बात सुनकर इसकी आँखे हैरत से खटी आफाक पिलीज उतार दिजिए वरना कोई आ जाएगा मालिया ने इंतजा की आ जाने दो अच्छा है सब देख ले क्या आफाक अपनी बीवी को गोद में उठाए खड़ा है आफाक पिलीज मालिया की जान खुश कुई इसका उड़ा रंग देखकर आफाक मजीद छडारा तक ये बाहर की जानी बड़ा गारी में बिठा कर और दूसरी जानी बाया अनगारी स्टार्ट किये बाहर की जानी बड़ा था मालिया का शर्म से बुरा हाल हो चुका था आफाक का ये नौन सिरियस अंदास मालिया को हिरान कर गया कहां जा रहे हैं सामने देखकर इसने पूछा जहां बहुत पहले ले जाना जहां ये था आफाका उलड जवाब सुनकर मारिया सोच में डूबी कहां? वहां जहां तुम और मैं हो और कोई ना हो लेकिन क्यों? मारिया के अजीब सवाल पर आफाका कहका गारी में गुन जा मारिया भी इसके मुस्कराते चेहरे के जानी मुतवज़ हूँ इसका जवाब वहां जाकर दूँगा फिलाल चुप कर जाओ वरना मैं चुप करवाऊंगा इसकी जूमायनी धंकी सुनकर वो सहमी और बेसाफ़ता रुक मोर गई गारी एक छोटे से कॉर्टेश के आगे रुकी मारिया ने भी सवालिय नगरों से सामने देखा इड़िक्रित का इलाका मारिया को हिरान कर गया यह इससा मारिया को जन्नत के एक टुकड़े की मानिन लगा था बिना उसे कुछ बोले आफाग गारी सुतरा अर्सक जानी बाया हाथ थाम कर उसने मारिया को बाहर आने का इशारा किया बाहर निकलते ही सर्द हवाओ का शदीद जोगा मारिया को कपकपाने पर मजबूर कर गया लेक्ट माफाग ने पीछे से आकर अपने बासुष के गिद खायल करके हवा को रोकने की नाकांग कोशिश की थी आफा क्या कर रहे हैं छोड़े पिलीज कोई आ जाएगा अबल तो कोई आएगा नहीं अगर आ गया तो मुझे परवा नहीं चलो अंदर चले आफा कर सर्वे लहजा आज मारिया को गहरे अंदेशे में धकेल रहा था हाथ थाम कर वो उसे अंदर लाया दर्वाजा खुलते हैं गुलाब के फूल इस पर गिरते चले गए ये सम मारिया के चहरे पर अलग सी चमक लाया था फूलो की बारिश में नहाते मारिया ने आफाक की जानी देखा जिसके जहरे पर आच देते लमाद अपना हाल बयान कर रहे थे इसका हाथ थामी आगे बढ़ा था और उसे लिए एक रूम की जानी बढ़ा चोटा सा कौटेज अपनी खुबसूरती की मिसाल आप था सफेद देरवारों पर लड़ियों की सुरत में लगी गोल्डन लाइट्स रूमानियत के हसीन एहसास को जगा रही थी कमरे का दर्वाजा खुले वोसे अंदर लाया गोल्ड बैट पर बिची वाइट बैट शीट वाइट सोफा सेट वाइट ही अलमानी हर चीज वहाँ सफेद रंग की थी बैट पर बिखरे फूलों और लड़ियों की सुरत बैट की किर्थ लगी वाइट क्रिस्टेल्स की लड़िया मारिया को सारी बात समझा गए सफेद कमरे में बिखरे सुर्क फूल एक अलगी खुशकवारियत का तासुर दे रहे थे मारिया एक टक खड़ी उस कमरे को देख रही थी कैसा लगा रूम कंदों पर तोनों हाथ रखकर उसने सर पर थूड़ी टिकाई प्यारा है एक लबजी जवाब दे कर वो खामोश हुई लेकिन आप मुझे यहां क्यों लाए हैं मारिया का लहड़ा एकदम सपाट हुआ अपने गुनाहों की माफी मावने अपनी मारिया को दوبारा पाने के लिए यहां लाया हूँ दू बदू जवाब आया क्या यह सब इतना आसान के आफाक ली मारिया ने इसका पूरा नाम लेकर उसे बहुत कुछ बावर करवाया आसान तो मेरे लिए कुछ भी नहीं है ना तुम ना मेरी माफी और ना मेरी महभबत जानता हूँ मेरी बेरुखी ने तुम्हें बहुत तरपाया है तुम्हारी मेरी जानी मुनतजर नजरों से देखना और मेरा रुख मोड लेना तुम्हारा मेरी जानी बाना और मेरा दामन बचा लेना ये सब तुम्हारे लिए एक खारदार रहा से बढ़कर था थोड़ी से सर हटा कर वो इसके सामने आया और एक घुतना तिका कर जमीन पर बैठा माफी का हगदार तो नहीं हूँ लेकिन फिर भी माफी मांगता हूँ अपने हर अमल की हर तीकी नजर की हर बेरतिनाई की नहीं आफाग ये माफी आसान नहीं है मेरे लिए तो बिल्कुल बिली है मैं इतनी ड़िया दिल नहीं हूँ कि माफी दे दू जानती हूँ मेरे भाई का गुना बहुत बड़ा है इसके लिए तो मैंने इन्हें कभी माफ नहीं करूंगी लेकिन आफाग आप से मुझे उमीद नह थी कि आप इस हद तक कठोर साबित होंगे मुझे आपकी कुर्बर की तमना खुदारा कभी नहीं थी आप मेरी रूह में बस चुके थे लेकिन आपकी बेतनाई मुझे मजबूर कर गई आप से दूर होने पर मेरी माफी को कभी आपने एहमियत नहीं दी मेरे खलूस को आप समझ नहीं पाए अपनी बहन के लिए आपने मुझे शर्मिंदागी की अतहा गहराईयों में फिका उन्ता मुझे अपनी जान से बढ़कर अजीज रही है और मर्ते दम तक रहेगी शादी की रात बिना मेरी सुने आप अपना फैसला सुना कर जा चुके थे क्या मैं आपको रसाई हासिल कर ली लेकिन इस दिल में क्या क्या एससाद दबे हैं वो आप कभी नहीं देख पाए पुरा एक साल मैंने आपकी बेगुना होकर भी बेतिनाई जेली है आज आप कहते हैं कि माफ कर दू कि यह आसान है बिलकुल नहीं मेरे लिए माफी आसान नहीं है मारिया का टल लहजा आफा को सर जुकाने पर मजबूर कर गया मेरा वजूद मेरा दिल सब कुछ आपकी अमानत है शोहर से जादा बीवी पर किसी का हक नहीं और आपके हक में कोताही तो बिलकुल नहीं करूँगी क्योंकि मैं अपने रब की नापसंदीदा कभी नहीं बन सकती मेरा वजूद आप के लिए आप चाहें तो अपना हक ले सकते है लेकिन माफी का आप सोचे गग मत क्योंकि ये मेरे ले फिलहाल नामुम्किन बात है आफाक एकदम अपनी जगे से उठा था और मारिया को सकती से अपनी बाहों में बेचा एकदम मारिया भी बुक्षाई थी आँख से एक आँसो टपक कर मारिया के बालों में जजब हुआ बहुत बुरा कर चुका हूँ तुम्हारे साथ मेरी राज की नीन उर्चुकी थी मेरे दिल तरपता था अपनी लाटली बहन की हालत देखकर तुम्हे देखकर मुझे हाशिर हमदानी याद आता था जो मेरी नफरत को बढ़ा देता मेरी बे अतिनाई बे वज़े नहीं थी मैं बिना सुने कुछ नहीं कहें वहाँ से चला जाता कि मेरी बेरुकी तो बरदाश कर रही हो अगर मेरे अलफाजों की संगेनी तुम्हारे वज़ूट पर पढ़ी तो तूट का विखर जाओगी तुमसे लापरवाई बरत कर सुकुन में मैं भी नहीं रहा आफाग का पूर नमलहजों से नर्मी पर उकसा रहा था लेकिन दिल शायद एक सक्त खोल में लिपट चुका था इस कर्प की तमन्ना इसने बहुत पहले की थी लेकिन शायद अब जजबात मर चुके थे मज़े तुम्हारा वजू नहीं तुम्हारी रूँ चाहिए और रही बात माफी की तो वो मैं लेकर रहूंगा बेशब जितना मर्जी वक्त गुज़र जाए एड भरे लाइजे में कहता रेकदम मारिया को छोड़े बाहर निकलता चला गया इसके चाहते ही मारिया भी गिनने के से अंदाज में जमीन पर बैठी थी आँखों से आंसु बहाती वाफाग की माफी को सोच रही थी आज ये अलग सी बेचैनी दिल के उको क्यों महसूस हो रही है क्यों दिल की थरकन तेज है ऐसा क्यों लग रहा है कि कोई चीज मेरी दस्तरस से बाहर जा चुकी है शरक के पहले दो पटन खोले वो सीना मसलता अंदर की बेचैनी कम करना चाह रहा था लेकिन शायद आज ये मुम्किन नहीं था एक तरफ अगर किसी के लिए खुशियों भरी रात थी तो दूसरी जानिक किसी के लिए आग में भड़की फिर रात साबित हो रही थी पानी के दो गिलास वो एक सांस में पी चुका था लेकिन आज चायद ये प्यास बुजने वाली नहीं थी बालकुने में खड़ाओ बिना सर्द मौसम की परवा किये अपनी बेचैनी कम करना चाह रहा था फिगरेट का ये दूसरा केस था जो आज सुबह से पी चुका था आगजान की याद आज उसे शिदद से आ रही थी दिल बारहा चाहा के एक नज़र नहीं देखा आए लेकिन सजा ही ऐसी थी के एक नज़र देखने की भी इजाज़त नहीं थी सबका ख्याल जहन में आते ही आखरी ख्याल मौनतहा का था क्या मौनतहा अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ गई होगी क्यों मुझे याद करती होगी शिट मैं क्या सोच रहा हूँ यगदम इसने अपने खयान को जटका आज मुंतहा का खयान क्यूं कर जहन में आ रहा है क्यूं मुंतहा हुआसों पर छा रही है सिगरेट को लबों में दबाएं वो लाइटर से रोशन करने ही वाला था के दोबारा दो बाजू इसके गिर्ड रिप्टे थे हाशिर के माथे की रगी तनी हाशिर क्या हुआ है क्या सांस लेने में दुश्वारी हो रही है पुश्टपर सर्टिकाईस ने हमारा अलूद लहजे में पूछा इसका सीना मसलना जवेरिया देख चुकी थी जवेरिया के हाथों को इसने आजाज करना चाहा लेकिन इसकी गिरफ्ट मजबूत थी जवेरिया हाथ अटाओ हाशिर ने तन्बिया की आज मूर नहीं है आज आप के करीब आ जाना चाहती हूँ हाशिर को इसका अंदाज हैरान कर रहा था जिस जवेरिया को जानता था जो बिल्कुल अलग अलग लग रही थी जवेरिया मेरी तबे ठीक नहीं है प्लीज डिस्ट्रब मत करो हाशिर नर्मी से कहा आपकी तकलिफी तो दूर करना चाहती हूँ लगावट भरे अंदाज में कहकर उसने पुष्ट पर हल्की सी नाक रगड़ी हाशिर को इसकी कुर्बत में अजीब बेचैनी महसूस हूई जवेरिया लिमिट क्रोस मत करो पीछे हटो एक जटके में उसने जवेरिया का अपनी पुष्ट से जटका और उठी आवाज में चिलाया बेसाफ़ता वो पीछे के जाने गिरी तुम्हें एक बार की समझ नहीं आती क्यों बार बार करीब आती हो जवेरिया पर धारा लेकिन उसे नीचे गिरा देखकर वो शर्मिंदा भी हुआ I am really sorry हाथ बढ़ा कर इसने जवेरिया को उठाना चाहा लेकिन जवेरिया ने फौरर उसका हाथ जटका Don't touch me यगदम वो भी चिलाई मैं उठ सकती हूँ बाजू पर जोडाल कर वो जमीन से उठी गिनने की वज़े से बाजू पर दबाव आया बाजू सहलातियों सीधी हुई और हाशिर के मुकाबल आई क्या समझते हैं आप अपने आपको क्या आप बहुत पार्सा है मैं बीवी हूँ आपकी हाशिर बीवी आपकी शरी के हयात लेकिन शायद आपको उसका मतलब नहीं पता जब जब मैं आपके करीब आई हूँ आपने मुझे खुद से दूर धखिला है तुदकारा है आपने मुझे क्या कमी है मजमे क्या खुबसरत नहीं हूँ क्या आपके वफदार नहीं हूँ एक सार पहले यही अलफास मुंताहा ने कहे थी और आप जबेरिया की मुझे बिल्कुल यही अलफास सुनकर हाशिर हैरान हुआ लिसन जबेरिया ऐसा कुछ नहीं है हाशिर ने से रोकना चाहा लेकिन जवेरिया ने हाथ के इशारे से उसे आगे बढ़ने से रोका मैं जान चुकी हूँ आपकी बैतिनाई की वज़े प्लीज अब आप सफाया मत दे एकदम हाशिर का रंग उड़ा क्या जान गई हो बेसाफता इसके मूझ से निकला सब जान चुकी हूँ कि आपको ये निकाहा बहुत से ज़्यादा कुछ नहीं लगता हाशिर अगर इतनी नफरत है तो रहाई दे दे क्यों बान कर रखा है आजाद कर जीजिए इस रिष्टे से मुझे एकदम चिलाई थी जवेरिया के संगीन फैसले को सुनकर हाशिर की दिमाग की रगतनी बाजो से पकड़ कर उसने जवेरिया को रूबरू किया क्या बकवास की है दोबारा करना बाजो में उंडिया गाड़े वो धाड़ा वही कहा जो आपने सुना मकाबल की हर धर्मी कायमती आज़ादी दे दे मुझे एकदम हाशिर ने उसका दमू दबोचा आज यह बकवास कर ली अगर आइंदा की तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा मर भी जाओगी तो भी आजाद नहीं करूँगा सुरक आँखे इसके चहरे पर गाड़े करम सांसों की थपीडे चहरे पर फेके इसने धंकी आमेज अंदाज में कहा एक दम उसे अंदर लाकर बैट पर धकेल कर कमरे से निकलता चला गया जविया सुरक आँखों से जाता देखती रही तुझे मैंने किस काम के लिए कहा था एक काम भी तो ढंक से ना कर पाया शानी का गिरेबान दबोचे इसने सुरक आँखों के संग देखा यार देख मुझे पता ही नहीं चला ये सब कब हुआ क्योंके तेरे भाई का दुर दूर तक कोई प्लान नहीं था शादी का ना जाने दो माह में ये काया पलट कैसे हो गई और च्छे माह पहले तो तू भी तो यहां आया था तब भी तेरे भाई का ऐसा कोई इरादा नहीं था यार इस सब में मेरी कोई तो गलती नहीं है प्लीस छोड़ दे मुझे शानी ने हिकलाते हुए रितिजा की यक्तम हमदान ने उसका गिरेबान छोड़ कर उसे दूर धकेला जानता है वो कौन है जिससे मेरे भाई की शादी हुई है आँखों में सुर्फ डोड़े मजीद उगरे थी कौन है शानी मन मनाया यह वो घटिया लड़की है जिसने मेरे मुझे थपड मारा था इस गरीज लड़की ने इतनी हिमत की थी कि हमदान सिद्धी को हाथ लगाया था भाई की बीरी होती तो अलग बात थी लेकिन यह वो लड़की है जिसने मुझे थपड मारा था अग्तों मैं उसे बिल्कुल भी नहीं चोड़ूंगा अपने थपड का जवाब सुच समयत ना लिया तो मेरा नाम भी हमदान सिद्धी की नहीं कासान भाई की दिल में उसके खिलाफ इतनी नफरत भर दोंगा कि वो खुद अपनी जान की दुश्मन बन जाएगी हर घटिया इल्जाम इसकी जात पर लगाऊंगा और ऐसा लगाऊंगा कि भाई उसे खुद छोड़ेंगे फिर होगा मेरा इंतकाम शुरू फिर ये मेरे कहिर का निशाना बनेंगी ऐसी जगे लाकर मारूंगा कि पानी भी नसीब नहीं होगा तड़पेगी वो लड़की हर दम पर तड़पेगी जिन्दगी इसके लिए जहन्नु की मानिन बना दूँगा लाज़त उगलता हमदान सिद्धी की का चहरा हद तरजे लाल हो चुका था शानी को उसके इरादों से खौफ महसुस वा देख हमदान कूल हो जा ऐसा नहीं सोचते शानी निक सरोपना चाहा लेकिन हमदान की धंकी ने उसकी जुबान को ताला लगाया बकवास नहीं करनी शानी वरना जानता है तेरा वो हश्र करूँगा कि तू अपना चहरा नहीं पैचान पाएगा धंकी आमेज लहजे में कहता उस सुर्ख मश्रूब को होटों से लगा गया था अजान की मद्धम आवाज से उसकी आंक खुली खुद को किसी की नर्म गिरक्त में पाकर और चौंकी नीज में होने की वज़े से और कुछ मलगजी रोश्णी में मुकाबली का चहरा नहीं देख पाई मुकाबल की गरम सांसों की तपिश मुन्तहा सुल्तान को गर्दन के करीब महसूस हुई एक दम आखों से आंसो बहे और रात का एक एक मनजर सहिन में फिल्म की मानिंग चला लात दामन बचाया लेकिन वो हाड चुकी थी काजान की महबत शायद उसकी नफरत पर हावी हो चुकी थी इतने मजूर पर उसकी महर देखकर मुन्तहा सुल्तान का दिल खुन के आंसो रोया सारे दावे धरे के धरे रह गए लब भेंच कर इसने सिस्कियों का गला घोटा खुद को उसकी गिरफत से आजाद करवाने के लिए उसने बालजुक अपने उपर से अटाया और बैट से नीचे उतरी काजान शायद गहरी नीन में था या फिर इसके छूने पर उच चुका था मुन्तहा को इस चीज से कोई सरोकार नहीं था तेजी से उठकर वो वाश्रूम के जानी बढ़ी शावर को खुलती वो रोते रोते इसके नीचे बैठी थी मुँपर हाथ रखकर इसने सिस्कियों का गला घोटा दिल तो चीश चीख कर रोना चाह रहा था लेकिन शायद इज़त की परवा अब भी थी एक वादा में बन चुकी थी जिसको तोड़ना उसके बस में नहीं था क्यों मैं हार गई क्यों मैंने उसे नहीं रोका इतनी कमजोर क्यों बनी इस शक्स के सामने नफरत है मुझे अपने आप से नफरत है मुझे उस वजूद से बाजो रगड़ती अपने अंदर की खॉलन बाहा निकार रही थी बालों को मुठी में नोच कर उसने खुद को सजा दी दिल चाहा एक मरतबा तो जोड़ से चीख ले एक मरतबा तो उंचा रो ले लेकिन शायद वो अंधी की जंजीरों में कैद थी जिसमें कैद होने के बाद तकली के बावजुद उसे रोने की अजाज़त नहीं थी थंडे पानी की नीचे मसलसर रहने की वज़े से कपकपी तारी हुई लेकिन फरवा नहीं थी दर्द की हद पार करती खुद को अजियत दे कर वो शायद अपनी गुनहा का कफारा अदा करना चाह रही थी मुन्तहा के बादो हटाने से वो जाग चुका था इसका तेजी से उटकर जाना गाजान ने अद्खुली आँखों से देखा उसके जाते ही लबो पर एकदम मुस्कुरहाट नमुदार हुई बेसाक्त उपर की जानी देखकर उसने रब का शुकर अदा किया और खुद उटकर मुन्तहा का इंतजार करने लगा एक जानी बगर खुशी की इंतिहा थी तो दूसरी जानी गम की अता गहराई थी काफी वक्त भी चुआ था लेकिन मुन्तहा बाहर नहीं आई तो गाजान को एकदम तश्वीश हुई अपनी जगे से उटकर उसने दर्वाजा नौक किया बीवी क्या हुआ आप ठीक हैं दर्वाजे पर होती दस्तक से वो हर बड़ाई और एकदम खड़ी हुई बीवी पुकार दोबारा आई जी धीमे से जवाब देकर इसने आँके रगरी इसकी आवाज सुनकर गाजान को एकदम तसली हुई बार ड्रॉप की जानी बाकर्स ने सलीके से अलमारी में सजे ड्रेसेस में से एक सिलेक किया और बैट पर रखा सुक रंग की घेरदार शर्वार के साथ सुक शॉर्ट फ्रॉग जिस पर नाजुक कोल्ड का काम खूब जच रहा था और सुक आंचल जिसके बार्डर पर बारी प्लेस मौजूद थी इस रंग में मुंतहा को इसने पहली मरतबा देखा था इस दिन को तसवर में लाकर इसने ये ड्रेल्ज डिजाइन करवाया था इस रंग में वो पहली मरतबा खुद अपने सामने देखना चाहता था गॉल्डन लहगा भी शायद इसी लिए बनवाया था कि सुरुक रंग इस लहगे के बाद पहनेंगी और सबसे पहले देखने वाली आँख उसकी होगी गाजान सिद्धी की आदाश्त में वो रूप शायद अवल दिन की तरह ताजा था गाजान सिद्धी की बजाहर संजीदा नजर आने वाला लड़कियों पर एक नजर ना डालने वाला अकडूर खुद्दार शक्स आज अपनी बीवी के लिए कपड़े सिलेक कर रहा था हंदान अगर ये नजरा देख लेता तो शायद गश खा कर गिर जाता तर्वाजा खोले मुन्तहा सिल्तान हलके गुलाबी लेबास मलबूस सर पर डुपटा लपेटे बाहर आई गाजान समझ गया क्यों नमाज अदा करना चारे है वारड्रॉप की जान भी इशारा किया वो फिरेश होने चला गया कोई दिर बाद नकसक से तयार हो जब वो बाहर आया तो मुन्तहा को चाय नमाज पर ढुके वे पाये वारड्रॉप से दूसरा जाय नमाज निकाल कर उसमें नमाज की नियत बांधी मुन्तहा को हैरत का शदीद जटका लगा उसे उमीद नहीं थी कि गाजान भी नमाज अदा करेगा क्योंकि हाशे को उसने बहुत कम नमाज अदा करते देखा था दूआ मांगे और जाय नमाज समेट कर उम्लिया चटकाती बैट पर बैठी सुर्ख लगास देखकर उसे पेसाखता गुस्ता आया यनि एक और इंतिहान शुरू हने वाला था गाजान खुशू और खुशू से नमाज पढ़ने के बाद दूआ मांगकर जाये नमाज समेटे मुन्ता की जानी बाया उसे अपने जानी बढ़ते देखकर मुन्ता तेजी से बैट पर दरास हुई और रुख मोड़ गई गाजान ने उसका रुख मोड़ना वाज़ महसूस किया लबबबब धर मुस्कुरहाट नमुदार हुई कुछ सोचकर मुन्ता पर एक नज़र डाले बाहर के जानी बढ़ गया दर्वाजा बन होने के आवास सुनकर मुन्ता ने अपना रुका सांस बहाल किया और आँखों में रुके आँसों को बाहर निकलने का रास्ता दिया अपनी हार ने उसे खुच से नज़र मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा था पहले मरहले पर ही वो हिम्मत हार चुकी थी नजाने आगे की जिन्दगी कैसी सहल हो पाती सोचों में डुबे वो गहरी नीन में गर्क हुई थी नौ बज़े के करीब इसकी आँख किसी के बाज़ों हिलाने पर खुली एकदम वो हर बढ़ाई और तेजी से उठी लेकिन फॉरनी किसी सक्त चीज से टकराई गाज़ान जो बैट पर किनारे पर ही दरास था बाज़े से थामकर इसने मنتहा को परसुकून किया भजर के बादों मुन्तवा के सकून के लिए बाहर आया था इसकी मौझवजोद की में शॉर्ष ठीक से सो नहीं पाती इसलिए उसने बाहर जाना ही मुनासिप समझा था लौन में चहल कदमी करता वो गुजिशता शब के बारे में सोच रहा था अपनी बेखत्यारी मुंतहा के खबराना शर्माना उसके सीने में छुप जाना नमाज के बाद उसका रुक मोड़ना सब कुछ काजान के चहरे पर मुस्कराहट का बाद बन रहा था चहल कदमी के बाद वो इस्टड़ी रूम में गया और वहाँ वक्त गुजार कर वो तक्रीबन नव बज़े वापस कमरे में लौटा था वत्ता है आज इसारी मीन पूरी करने का रादा है जो माईनी अंदाज में कहकर इसने मुंतहा का सुर्ख कंधारी चहरा देखा नहीं मुंतहा यगदम बुखलाई इसकी बुखलाट इसका खुफसरत चहरा गाजान को किसी गुस्ताखी पर रुक्सा रहा था क्या अब भी देखने पर लानत मिलेगी तीरे से करीब होकर इसने मुंतह की जान हलकान की यगंदम मुंतह ने चहरा उपर उठाया और माथा बेसाखता गाजान के माथे से लगा उपस बेसाखता गाजान ने मुंतह का माथा मसला इतना घपरा क्यू रही हो जस्ट मजाग था गाल सहला कर इसने मुंतहा की चानिब देखा इसकी कुर्बत में मुंतहा शमा की तरह सुनकी थी मैंने मुकाबल की उंगली सारे अलफास मुमें ही रोक गए बचने का अच्छा बहान है गाल पर लब रखकर इसने मुंतहा का सांस रोका हर बहाना नाकाम हो रहा था जितना वो बचना चाह रही थी मुकाबल की शानदार और बारौब प्रसनलिटी मुन्ताह को उसके आगे कुछने टेकने पर मजबूर कर रही थी मुन्ताह की आँखे बेसाखता बंधवी और लब कपकपाई थी गाजान को इसकी नरम गरम हालत बे सुकूनी का तासुद दे गई शायद हो इसकी कवर्बत से घबरा रही थी जजबात पर काभू पाता हो पीछे हटा बीवी आँखे खोल ले तूर हो चुका हूँ गाजान के आवास सुनका उसने जट आँखे खोली और सामने देखा वो बेट से उट चुका था गाजान ने उसकी जानी पाहद बढ़ाया बंताह ने सवाली अंदाजन उसके जानी देखा हाँख जी जानी परफ्यूम एक तर्टीब से सजी थी और इक जानी दो बड़े रेट क्रिस्टल बॉक्स मौगोद थे और बाजो का हिसार बांधा, आपका दूसरा गिफ्ट, कान में सरवोशी किया, इसने मुंतहा की तवज्जे सामने दिलाई, मुंतहा ने सवाली अंदाज में उसकी जानी देखा, किसी अन्हुनी का हिसास उसे शिद्दत से हुआ, खोली इन्हें, मुकाबल ने नया इम्तिहा चुरू किया, इसार अब भी कायन था, इसे खामुश खड़ा देकर गाज़ा ने इसका हाथ थाम कर बॉक्स के लॉक पर हाथ रखा, और इसी के हाथ से वो बॉक्स ओपन किया, बॉक्स ओपन होते ही मुंतहा की आँखे हैरां से फटी, जिन चीजों से वो किनारा कशी कर च थी, कि वो अपना तसल्ट इस पर जमा कर रहेंगे, मुंतहा का दिल चाहा कि इन बॉक्स को हाथ मार कर गिरा दे, सब चीजों को आग लगा दे, एकदम हाशिर के अलफाज जहन में गुझे, रांखों से आंसू बह कर, कले में मौजू डुपटे में जजब हुए, ये सब म में अपने महरम के वजूद पर देखना चाहता हूँ, ये खवाइशात, एक कुफल की मानिन दिल में बंद थी, लेकिन आपको देखकर मुझे मेरी हर खवाइश सच होती नजर आ रही है, मैं जानता हूँ, ये सब आपको बहुत अजीब लगेगा, लेकिन अगर ये आपक नजर में अजीब है, तो भी, मुझे कोई परवा नहीं है, ये मत समझेगा कि मुझे आपकी परवा नहीं, लेकिन मेरी मौम ने मुझे एक बात सिखाई थी, जानती है, वो क्या कहती है, गैर महरम से रखा गया रिष्टा तबाही के दहाने पर ले आता है, वाहिद वो रि माग में 31 की तरह फिट कर ली, बजहर में संजीदा सही लेकिन आप के लिए मैं लाव बाली, गयर संजीदा, महबत से लबरे सब कुछ हूँ, आपका महरम हूँ, आपका सुकून हूँ, आप मेरी हर खुआश, हर खुशी का तालुक आप से जोड़ चुका है, और आपकी ख कर इसमें आसू रोके, दिल चाहा के धाड़े मार मार कर रोए, कहजान के हर खुआश से मनाफी हो जाए, इसका हाथ छटक दे, लिकिन शायद ये अब मुम्किन नहीं था, वादे में बली वह ये सब करने पर मजबूर हो चुकी थी, एक साल पहले वो जिन खुआशात को मा कर कबर में दफना चुकी थी, वही खुआशा चायद अपनी मौत का बदला लेने सामने खड़ी थी, आपका ड्रेस बैट पर रखा है, चेंड करके तैयार हो जाए, फिर दोनों नीचे चलेंगे, सर पर लब रखकर अपनी गिरफते से आजाद करता, वो दोबारा बाहर की जानी बढ़ गया, मौता सिल्टान ठके कदमों से जमीन पर बैटी थी, सकते सी कैफियत में वो बस यक टक जमीन को देख रही थी, मौता सिल्टान को अंदाजा हो चुका था, कि जिन्दगी सहल ही होगी, हर लमा, हर गड़ी उसका इंतहान होगा, मतورम चहरे के साथ टेबल पर नाश्टा सजाती, वो आफाक की ही मनतजर थी, लेकिन शायद आज इसने भी नीचे ना आने की कसम खाई हुई थी, क्या हुआ मारिया, किसका इंतजार कर रही हो, आगाचान ने मारिया से इस तफसार किया, कि किसी का नहीं आगाचान, ऐसा लग रहा है जैसे अभी मु जितनी तकालिफ मेरी बच्ची देख चुकी है, अब इन तकालिफ का साया भी, इस पर ना पड़े, आगाचान ने बेसाखता हाथ उठा कर दूआ मांगी थी, आमीन आगाचान, आप नाश्टा किजिए, आज तो आपको मेरे हाथ से ही नाश्टा करना होगा, इसकी शरारत तामेज लहजा, सुनकर आगाचान मस्कुराए थे, आगाचान आपक मियां क्यों नहीं आए, सब खेर तो है, वो आगाचान उनकी तब्यफ को चीक नहीं है, इसलिए शायद रूम में है, मारिया ने फौरण बहाना गड़ा, क्या हुआ, सब खेर है, कहीं ज़्यादा तब तो नहीं खराब, अभी जान ने अंदर आते ही इस तबसार किया, जी राज की मस्कुर्पियत के बास थकावट हो गई थी, तो बहु, आप यहां क्या कर रही हो, आपको उसके पास होना चाहिए, उसके लिए नाश्टा उपर ही ले जाएं, यहां की फिकर मत कीजिए, जू मुंदे बैठा था, सुबा छे बजे ही वो बिना किसी की नजर में आएं, वापस आ चुके थे, घर आने के बाद वो चेंज किये, कमरे से निकली थी, और अब वापस आई थी, नाश्टा करने में आपके कपड़े निकाल देती हूं, सपार्ट अंदाज में कहती, वो वार आफाक दीमे से नाम पुकारा, लेकिन जवाब निदारिद, मारिया इसके नजदी काई और उसे बाजों से हिलाना चाहा, लेकिन शर्ट से धलकती, बाजों पर इसने हाथ ही रखा था, किसे लगा, इसने गरम कोईले को चू लिया हो, आफाक, आप, आपको तो बहुत मारिया करती हूं, वो तेजी से बाहर की जानी बड़ी, जब आफाक में इसका हाथ थामा, किसी को तंग मत करो, मैं ठीक हूं, हलका सा बुखारी तो है, आफाक की भारी आवास सुनकर मारिया मजीद दहली, आफाक, क्या हुआ है, क्या ज़्यादा तब्यात खराब है, माते जल्दी से ठीक हो जाए, मारिया का रोया रोया संदास, आफाक की चहरे पर मस्कुरहाट का मौर्जिब बन गया, आफाक महस कह कर रह गया, आप लेटे, मैं आपका सर दबाती हूं, सारी रंजिश, सारी बेत्यानाई भुलाए, वो आफाक की तकलिफ को महसूस कर रही थी, आफाक को जबरदसी लिटा कर वो पहलो में दरास होका, उसने माते पर ठंडा हाथ रखा, दूसरा हाथ आफाक के ने पकल कर सीने पर रखा, मारिया यद्दम बुकलाई, बुकार में भी शायद उसे मारिया के तलब थी, तुम मेरे करीब रहो, मैं ठीक हो जाँगा, हाथ क पुष्ट पर लब रखकर उसने मारिया का हाथ दहकाया था, मारिया का दिल को चाहा जैसे यहां से भाग जाये लेकिन आफाक की तबियत के पेशे नजर वो बैठी रही, लहाला आफाक को मारिया से बढ़कर किसी दवा की जरुरत नहीं थी, कमिन दाकिलो कर इसने जवरिय इसने अब बहुत जल्द करना था, एक ख्याल बार बार इसके दिमाग में हलचल मचा रहा था कि एक बार इसे रिसेप्शन में जाना चाहिए, वह सोच चुका था कि वो जरूर जाएगा, जवरिया के करीब बैठकर इसने बिखरे बाल सुआ रहे, इसके नर्म मुलाइम ब जागी थी, और हाशिर को अपने करीब देखकर वो टहरा एक दम सपाट हुआ, बैठकी दूसरी जाने से इसने उटना चाहा, लेकिन हाशिर ने इसका हाथ पकड़ कर उसे रोका, लिसन जवरिया, बात सुनो, हाशिर मुझे इस वक्छ भी नहीं सुना, प्लीज, ट्यू मी जवेजर की हट धर्मी मतवक्का थी, हाशिर ने बेसाखता उसको अपनी जानिब खीचा, कटी पतंग की तरह उसके सीने से टकराई, तेजी से बाजू, हाइल करकेस ने कुफल की माने में उसे कैट किया, बहुत जल्द अपनी गल्दी का मदावा करूंगा, फिर कोई शिक आवाज में कहकर कान पर लब रखे, और इसकी बिना सुने कमरे से निकला था, मैं नहीं जाओंगी, बिल्कुल भी नहीं जाओंगी, किशन उठाकर उसने दर्वाजे की जानिब फिकर जो सामने टकरा कर जमीन पर गिरा, हाशिर ने उसकी आवाज सुने लेकिन इग्नोर कि बहरा लिए, मुंतहा ने एक नजर उसकी जानिब देखा, लगता है भाई ने पार्टी बदल ली, पहले भाई को मॉर्निंग बोला चाता था, आज भाई को छोड़कर भावी को हिन्यत दी जा रही है, निकरासा कासान मुंतहा के साथ वाली चेर पर बैठ गया, नो भाई, ऐसा कभी नहीं हो सकता, आप सब से पहले बाकी सब बाद में आते हैं, खेर नाश्ता स्टार्ट कीजिए, बातों में अगर टाइम वेस्ट किया, तो कहीं भावी भूक से शही दी ना हो जाएं, बज़ाहर मस्कुरा कर कहता हूं मुंतहा पर तंज कर गया, काजान को उसके अलफाज अजीब लगे थे, खमदान, नो मूर, गाजान ने हमेशा वाली धंकी दी, जी, नो मूर बकवास भाई, जानता हूं, आप यही कहेंगे, दर्मियान में ही इसकी बात काट कर उसने अपनी बात मुकमल की थी, गाजान सर जटक कर नाश्ते के जाने मतवज्य हुआ काजान बेटा, ब्यूटिशन एक बचे तक आ जाएगी, समरीन बेगम ने गोया मुन्ताह का सांस रोका, जानती थी कि ब्यूटिशन क्यों आने वाली है, मौम, डिसेप्शन तो रात का है, फिर ब्यूटिशन इतनी जल्दी क्यों आ रही है, हमदान के सवाल पर मुन्ताह तीखी नजर इसकी जानी डाली, महंदी के लिए आएगी, आपकी भाबी ने महंदी नहीं लगवाई, समरीन ने मस्कुरा कर कहा, वाट भाबी जी, आपने महंदी नहीं लगवाई, लड़किया तो शादी पर जरूर महंदी लगवाती है, खैर तो है, कोई मसला, अपनी ब प्रांक के शारे से हिम्मत दी जी भाई हमदान ने इसके लहजे से अंदाजा लगा चुका था कि गाजान को ये बात पसंद नहीं आई जब्त करता वो नाच्टे की प्रेट पर जुका और मुंतहा को सुकून का सांस नसीब हुआ सिल्वर कामदा शरारे के साथ सिल्वर शॉर्ट पुर्टी नाज़िक जोलरी और नेचरल लिप मेक अप और हाई हिंस में सजी वो कोई अपसरा की मानी लग रही थी काजान तो शायद आज फना होने वाला था ब्यूटिशन इसे तयार करके जा चुकी थी सोफिक पर बैठी वो अपने हाथों पर लगी महंदी को देख रही थी जो गहरा रंग छोड़े मुंताह को इम्तिहान ले रही थी ब्यूटिशन के जाने के बाद इसने फॉरा हाथ दोए थे लेकिन शायद हर चीज़ ने जिद लगाने की कसम खाई थी कि मुंताह सुल्टान को मजीद दर्द देने है तैयार हो गई राग गरीन साड़ी में मलबूस समरीन बेगम कमरे में दाकिल हुई अपने ख्यालों में वो इस कदर गुम थी के सुविया बेगम का आना हो महसूस ही नहीं कर पाई माशालला एक परी की मानिन लग रही हो हलके से गले रगा कर उन्हें मुंताह की बेशानी चुमी थी मुझे यकीन था कि आप समधारी का मजाहरा करोगी आपका हैसाने बेटा कि आपने मेरी बात का मान रखा नजर चुकाए उन्होंने मुंताह को कहा प्लीज आन्टी शर्मिंदा मत करें अपने दिल की हालत चुपाएस ने समरीम बेगम के हाथ पर दबाव बढ़ाया कल से ये पहला लफ़ था जो समरीम बेगम से बोली थी आन्टी नहीं तुम्हारी माम हूँ जैसे गाजान की माम ऐसे ही तुम्हारी मुझे अच्छा लगेगा कि तुम भी मुझे मुझे मौम कहकर पुकारो जी मुंताह ने यक लपसी जवाब दिया फिल तुम बैठो मुझे मैं गाजान को भेचती हूँ नहीं आन्टी प्लीज पिस साफ़ता इसके मूँ से निकला मुंताह को शर्म ने बिशारा की उन्होंने कहा मुंताह ने बेसाफ़ता टेबल की जानी देखा जहां एक न्यू आईफोन मौडूद था अतने ख्यालों में इसकदर गुमती कि वो मुबाइल देखी नहीं पाई थी समरीन बेगम के हाँ जाती ही वो फोन के जानी बड़ी टच करते ही बॉक्स को देखकर आँखे नम हुई बुजार ये सब चीजें आम थी लेकिन एक वक्त में मुंताह इंकी दीवानी रह चुकी थी यहीं चीजों से इसने बेश वहा नफरत भी की थी और महुबत भी अपने ख्यालों को टिटक कर वो गिलास मिलों के पास खड़ी हुई और कमन इयरिंग्स कले में इयरिंग्स से मिलती जलती माला चैन पहने हाई हिस पहने वो हाशर के लिए इंतिहान बनी आप रेड़ी हो जाएं देर हो रही है एक नज़र इस पर डाल कर दो बारा सामने मुतवज़ हुई ट्रांसी की कैफियत में वो जवेरिया की जानिब आया जवेरिया का हाथ थमा क्या हुआ इस एरिटिंग आल राइट अब रुच का कर आएने में से ही इसने देख कर सवाल किया नहीं कुछ भी ठीक नहीं है कंदे से पकर कर इसने जवेरिया का रुप मोड़ा फाशिर वाट हैपन बिना कुछ वले आँखों में खुमारी लिए जवेरिया को ड्रेसर के साथ लगा गया मुझे यकीन था कि तुम मेरी बात जरूर मानोगी वैके से अंदाज में कहकर वो चहरे के करीब जुका आपकी बात मानने के लावा मेरे पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं नजरे जुका इसने कहा आप भी रेड़ी हो जाएं दे हाद तारी किये डिसर्प्शन एक मरतबा ही होता है और वहां जाना भी जरूरी है अगर लेट हो गए तो फिर आप ही शिक्वा करेंगे मुकाविल के बात को एहमियत दिये बगए जिसने अपनी बात जाली की पर इस मरतबा में शिक्वा नहीं करूंगा क्यों आप शिक्व क्यों नहीं करेंगे जाविल्य ने सवालिय अन्दास में इसके जाने देखा क्योंकि शिक्वा का मौका ही नहीं मिलेगा मैं कोई जवाज ही नहीं छोओंगा कि शिक्वा बाकी रहे मकाबल की जूमाइनी बात सुनकर जविर्या का चहरा सुर्ख हुआ हाशिर प्लीज शानी पर मुका मार का इसने हाशिर को रोकना चाहा लेकिन शायद उजजबात की रूह में बहका हुआ था ओके चलते हैं माथे पर लब रखकर वो पीछे हटा था और जविर्या सुर्ख चहरे के संग मुँ मोड गई लेकिन इसके धूप चाओ जैसे रविये ने जविर्या को सुचने पर मजबूर किया था आज का डिसेप्शन जहां गाजान सिद्धी के लिए एहम था दूसरी जानिब लाइबा खान के लिए भी वो बहुत खास था डिसेप्शन का कार्ड उसे भी आया था और कार्ड देखकर इसने जैसे मुन्ताह को तसवर में तुम जो कोई भी गाजान सिद्धी के साथ जोड़ कर अपनी जिन्दगी तबा कर बैठी हो मुझे अफसोस हो रहा है तुम्हारी किस्मत पर मुन्ताह कि तुम एक दुके बास शक्स से जुड़ी हो तुमें दुक तो होगा उसकी जिन्दगी से जाने का लेकिन यही तुम्हारे लिए अच्छा होगा क्योंकि मैं अच्छो के लिए हमेशा भलाई करती हूँ और मेरी ये नेकी शायब तुम्हारी सिंदगी बचा ले सिल्वर शाइन चुस्त मेकसी में शोला जवाला बनी वो रिसेप्शन में जाने को बिलकुल तैयार थी ये रिसेप्शन ही तुम्हारी बरबादी के शुवाते का अज़ान सिद्गी अपने बाबा की मौत का बदला तुम से ना लिया तो मेरा नाम भी लाइबा खान नहीं वहेद भरे लेजे में कहती सिल्वर मेटन पाउच हाथ में थामे वो गाड़ी में बैठी और ड्राइवर को चलने का इशारा दिया था गाड़ी फॉर्म हाउस के करीब रोके नीवी बलू डिनर सूट में मलबूस हाशिर ने जवया की जानी देखा जो चहरे पर धीमी मुस्कुराहट सजाए सामने ही मतवज्ज़ थी तुम यहां रुको मैं गाड़ी पार्क करके आता हूँ सारे रास्ते वो बस एक बास सोचता आया था के काजान की बीवी मुन्था सुल्तान ना हो दिल को एतसल्ले भी थी कि दुनिया में गाड़ी से उतरी और सहच सहच कदम उठाती आगे बढ़ी चहरे की चमक आज कुछ बहुत से राजों को जाहर कर रही थी अपनी हल्की सी नाराज़गी से वो आज हाशी को यहां ले आई थी मगर नहीं जानती थी कि वो एक दूसरे को धोका दे कर यहां आये है हर इनसान यहां सिफ और सिफ अपने मतलब के लिए मौजूद था किसी को बिजनस से मतलब था तो किसी को हुसन की चाहती किसी को बरबादी का खुमार यहां तक लाया था और शाद यहां कोई किसी के दीदार के लिए आया था हर इंसान मतलब के लबादे में लिप्टा यहां मौजूद था गारी पाक किये हाशिर जवरिया के जानी बाया और सर्द अंदास जहरे पर तारी किये जवरिया के हाथ पकड़े अंदर के जानी बढ़ा एंटर्स के करीब मौजूद हमदान के आँखों में चबा कुबरी होटो को गोल केस में जवरिया को उपर से नीचे तक देखा जो छे माँ में एक बद्ली वी हसीना बन चुकी थी लुकिंग हॉट मूसे बेसाफ़ता निकला इसका सया साड़ी में लिप्टा वजूद आज हमदान के दिल पर कयामत लाने के दर पर था वेल्कम मिस्टर हाशिर अली हमदानी हमदान टेजी से आगे बढ़ा और हाशिर के सामने हाथ किया लेकिन नजरे अब भी जवेरिया के कयामत खैस सरापे पर टिकी थी हलका सा हाथ मिला कर इसने छोड़ा जवेरिया ने भी एक नजर हमदान की जानिब डाल कर रुक मोड़ा अंदर की जानिब भी बढ़ा ही था कि उसकी नजर लाइबा की जानिब उठी जो सी की जानिब मतवज़े थी आँखों में एकदम तनफुर उभरा और बिना दुसरी नजर डाले और सामने मौजूद पार्टनर की जानिब मतवज़े हुआ दिल में अलग बेचैनी भी थी कि नजाने आगे क्या होने वाला है दिल की आच अलग ही कैफियत थी कुछ देर में एकदम हौल में अधिरा च्छाया हाशिर एली की बेचैनी बड़ी थी बेसाकता इसका यहां से भाग जाने को दिल चाहा स्पोर्ट लाइट एकदम एंटरंस पर मौजूद दुलहा दुलहन पर रुकी और दूसरी जाने हाशिर की सांस भी थमी थी बिलेक डिनर सूट में मलबूस काजान सिद्धी की चहरे पर हल्की दाड़ी सर जाए बालों को मकसूस स्टाइल में सेट किये अपनी शानदार परसनल्टी के साथ पहलो में आसमान से उतरी हूर लिये खड़ा था हाशिर की दिल में की दुनिया एकदम वीरान हुई कियामत आ चुकी थी हाशिर के लिए शायद आज का दिन कियामत ही था जिस बात का डर था आकिर वही हुआ काजान सिद्धी के जिन्दगी में कोई दूसरी मुन्तह सुल्तान नहीं बलके उसकी मनकुहा बीवी की हैसियत से मौजूद थी मुन्तह सुल्तान जो अपने ध्यान में थी इसकी नजर बेसाखता सामने उठी और फिर हट ही न पाए क्यामत की घड़ी मुन्तह सुल्तान पर भी आए थी आखे हैरत से पहली सांतों आस्मान गोया आज मुन्तह सुल्तान के सर पर आ कर गिरे एकदम उसे आखों का धुका लगा लेकिन पल के जपकाने के बावजूद वो कठोर जालिम शक्त सामने ही था क्या कुछ याद ना आया था निवादा हाशर के अग्जामा तरपना सिसकना सब आंखों के आगे ताजा हुआ गाजान के बाजू पर इसकी रफ मजबूत हुई दिल वापस मुड़ जाने को चाहा बाजू पर इसकी रफ देखकर गाजान का शायद अंदाजा हो चुका था कि वो नर्वस हो रही है बीवी रिलेक्स आपके साथ मैं हूँ एकदम कमर पर हाथ रखकर इसने मुझा को अपने मजीद नजदीक किया कप्टी डाल की तरह वो मजीद नजदीक हुई थी लेकिन नज़रे अब भी इस बेमहर के चहरे पर थी वो शान से अपने पहलो में एक लड़की सजाए खड़ा था दूसरी जानिब हाशिर अली हमदानी के दिल و दिमाग में महज एक सोच थी बेवफा मुझ से बेसाखता ये लप्स निकला था और कदम पीछे के जानिब लिये थे धिरे से वो कदम उठाए मुंताह की कमर पर हाथ हलका सा रखे स्टेज की जानिब बढ़ा था रुबोर्ट की मानी चलती वो गाजान के हम कदम थी मुंताह सुल्टान की नज़र ठैट चुकी थी दिमाग रुख चुका था इर्दकित के सब चीजे सब आवाजे मदम हो चुकी थी सामने मौजुद था तो बस एक चहरा जिससे इसने कभी इश्क किया था अपनी कसम इसके जहन में चीख रही थी जिस दिन तुम मेरे सामने आए खुदा की कसम अपनी जान ले लूँगी वादा निभाने वाली वो कसम कैसे तोड़ देती कसम आज निल्दी वाली थी कयामत फिर मतलवका थी हाशिर अली खामोश नजरों से मुंताह के चहरे को यक तक देख रहा था मुंताह को बेवफा कहने वाला भूल चुका था के वफा की वकत वो भी नहीं जानता वफा तो दोनों ने नहीं निभाई थी मुंताह सुल्तान ने अगर वादे में बंद कर बेवफाई की थी तो हाशिर अली ने जिब में वफा को बन्नाम किया था कुसरवार तो दोनों थे फिर सजा एक अकेले को कैसे मिलती मजीद रुकना हाशिर को वहाँ मुश्किल लग रहा था पिना जवैरिया की परवा कियो वहाँ से जा चुका था जवैरिया जो लाइबा से बातम बगन थी बकौर जवैरिया कि खुद चिपको बन रही थी बो जाहर मुस्कुरा कर वो इसके सवालाद के जवाब दे रही थी लिसन मिस लाइबा मैं हाशिर को देख लू वो नजाने कहां चले गए जबरन मुस्कुरा कर इसने लाइबा से जान चुवाई पुरे ग्राउन में इसने नजर ड़ाई लेकिन हाशिरों से कहीं भी नजर नहीं आया फोन कॉल भी जवाब मौसुल नहीं हो पा रहा था नजाने कहां चले गए है खेर मुझे क्या आ जाएंगे वो भी सामने दुलहा दुलहन की जाने मतवज़ हुई थी जो आज महफिल की जान लग रहे थे जवेरिया के आँखों में एकदम सताई शुभी थी काजान सित्की की चा जाने वाली शक्सियत आज सब के दिलों पर कहे रढ़ा रही थी जवेरिया स्टेज की जानी बढ़ने ही वाली थी कि एकदम हमदान सामने आया हेलो मीसिस हाशिर कैसी हैं हमदान ने अपनी मकसूस स्टाल में आँख दबाए हाथ आगे बढ़ा जैसे मस्कुराते से थामा काफी होट लग रही हो बेबाख नजरेस के वजूद में गाड़े हमदान ने जवेरिया को कहा जवाबन जवेरिया ने उसे एक घुरी से नवाजा हमदान के माथे पर बल नुमाया हुए मुझे पर रॉब मत जमाना जानती हो ना मुझे ओके ओके सॉरी बाई मिस्टेक हुआ जवेरिया ने फॉरन अपनी गल्पी की माफी माँगी स्वीमिंग फूल के पास तुम्हारा वेट कर रहा हूँ जल्दी आना अगर जरासी भी देर हुई सजा के लिए तयार रहना मुझे लगता है तुम्हारा वो सौकॉल शोहर चा चुका है आज की रात मैनेज करना तुम्हारा काम है मैं कोई बहाना नहीं सुनूगा सर्दंदाज में धंकी दे कर हो चा चुका था मॉम वैसे मुंताह की किसमत बहुत अच्छी है पहले हाशी रभ वो बिजनस टाइकोन गाजान सिद्धी की हाई मॉम क्या हॉट आदमी है क्या प्रस्निलेटी है क्या रॉब है इसका मैं तो कदमों में दिल रख दू इस चक्स के बेबाकी से तुबा बेगम को कहते गोई शाइना ने राल टपकाए गाड़ी मी बैठी शाइना और तुबा बेगम नकसक से तयार रिसेप्शन पर ही जा रही थी बारत पर वो आ नहीं पाई थी या फिर आना नहीं चाहती थी इस बात का अंदाबा किसी को नहीं था मुंता सुल्टान फूशी देखकर वो सुकुन में क्यूं कर रही थी फोन पर माजूरत करके उन्होंने डिसेप्शन में शामिल होने का कहे कर जान चुडाई थी बस कर दो शाइना वो मर्द भी तुम्हारी किसमत में नहीं है जिसकी नजर मुंता सुल्टान पर पड़ जाए वो फिर किसी लाइक नहीं रहता अब हाशी को भी देख लो ना नजाने किस कोने में चुपकर बैठा है शादी भी रचाली और खबर भी नहीं होने दी मुझे तब तुम्हारी तरह तरफ देखकर हॉल उटते है 24 की हो चुकी है लकिन एक भी ढंका रिश्टा नहीं आया ओफ माम जस्चिल जब मैंने शादी करनी होंगी कर लूँगी अभी मैं लाइफ इंड्यॉय करना चाहती हूँ खिर आज तुम अन्ता सुल्तान की किस्मत से मुझे शदीद हसद हो रही है लगता है सारे खुबसरत मल्ग इसकी किस्मत में है ऑफ माई बेबी ऐसा नहीं सोचते तुम्हारी लिए मैंने खुबसरत मल्ग सोच लिया है जो सिρ्थ तुमारा ही होगा अब बस तुम मेरी एक्टिंग देखना कैसे मिंटों में तुम्हें मैं फिट करती हूँ जस्ट वेट एंड वाच खतरनाक प्लैनिंग करती वो सामने मतवज़े थी रियली मॉम या माई बेबी बस तुम देखती जाओ तुम मुझे एवार्ड दिये बिना नहीं रह पाओगी शाइना महसर हिला कर रहे गई जानती थी इसकी मॉम बहुत बड़ी ड्रामा कुईन है सुख चहरा माथे पर गहरे बल लिए हातों को भेंचे वो गेट की जानी बड़ा था पार्किंग एलिया में आते ही आगजान की सया पराड़ो को वो वहां देखकर हैरान हुआ आगजान के साथ मौदूद अबी जान आफाक मारिया जूबिया बेकम को देखकर इसकी आँखों को गोया सकून नसीब हुआ तबते दिल पर नर्म हुआर पड़ी लेकिन ये सब वक्ती था आफाक की नज़र जैसे हाशिर पर पड़ी इसका चहरा जब्त से लाल हुआ ये शक्स यहां क्या कर रहा है मूँ से गोया आग में लिपते अलफाज निकले मारिया भी आफाक का गुस्ता देखकर अग्दम सहमी एक नज़र इसने हाशिर की जाने भी डाली जो सामने अपनी शांदार सरापे के साथ मौजूद था फिर्दोस बेगम और सल्मान अली की गाड़ी भी पीछे थी वरना शायद आज इने भी अपने जालिम बेटे का दिदार नसीब हो चाता लेकिन अभी शायद इनकी किसमत में मजीद दूरी थी आप यहां क्या कर रहे हैं अगर चाने सपाट अंडाल में सवाल किया हाशिर के चहरे की नर्मी अग्दम सक्ती में ढढली आपकी पोती के रिसेप्शन में आया था काफे जल्दी थी उसे शादी की के एक साल में पूरा नहीं गुजार पाई अपने जजबात पर काबू पाकर उसमें मूँ से गया जहर उगला शैट अप अपनी बकवास बन रखना वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा हाशिर मेरी नर्मी को मेरी कमजोरी मत समझना अगर मेरी बहन के खिलाफ एक लख भी तुमने बोला तो कल को तुम्हारी मौत की खबर हर चैनल पर होगी आफाक के अगदम आंगे बढ़े हाशिर के रूबरु आई सक्ती से बोला था आँखों में लाल डोरे वाह से गुस्से की जादादी को बयान कर रहे थे अगजान ने बेसाखता आफाक का हाथ थामा हमें यकीन नहीं आता कि तुम हमारे इक हांदान का खून हो तुम्हारे जैसी बेहिसी कीना नफरत हमने किसी में नहीं देखी तुम उसे छोड़ चुके हो हाशिर अली वो मेरे जीए तुमें से कोई फरक नहीं बढ़ना चाहिए मुझे परवा है भी नहीं आगजान लेकिन आपकी आँखों पर भी शायद उसकी महबत की पट्टी बंदी है कैसे फसालिया उसने इतनी मालदार आसामी को मेरे भाई का पिछ़ए छोड़ कर एक नया शिकार पकड़ लिया वह क्या कहने है मुंताह सुल्तान के दाद देनी पड़ेगी एकदम आफाक ने एक पंच हाशिर के मुँ पर मारा बेगरेत इंसान मेरी बेहन को कुछ कहने से पहले अपनी गिरेबान में जांक कर देख तुने खुद पहले शादी की फिर मेरी बेहन को छोड़ा लाना थे तुझ जैसे शक्स पर दिल करता है जान से मार डालू लेकिन तेरे खून से हाथ रंकर में गिलाजत में ही गिरूँगा हाशी ने भी एकदम आफाग का गिरेबान जगडा हाशी छोड़ दो उसे और जाओ यहां से पहले थोड़ा तरमाशा लगा चुके हो जो आप भी एक नया फतूर लेकर आ गए हो पहले क्या कम कसर छोड़ी थी जो हमें एक अब जान से मानना चाह रहे हो यह मेरे जुड़े हाथ है इनकी लाज रख कर यहां से चले जाओ खुदा के लिए चले जाओ यहां से अगजान की रितजा सुनकर वो आफाग का गिरेबान छोड़कर पीछे के जाने मुड़ा जब आगजान की आवाज निसके कदम रोके एक बात सुनते चाओ इस बच्ची पर अगर अब तुमने कोई जाम लगाया तो हम तुमें खुद अपने हाथ से मार देंगे यह शादी हमारी मर्जी से हुई इस बच्ची को तो तुम मार ही जुके थे अगर वो हमारे जुड़े हाथ देकर आगे बड़ी है तो खुदारा अब इस पर एक्जाम ना लगाओ मर मर कर जिंदगी पाई है इस बच्ची ने और तुम दोबारा से मानने के लिए लौट आए हो अपने अलफास पर गौर करो तो हाशिर अली तुम्हे अन्दाज़ा हो कि तुम किस हद तक अपने रब को नाराज कर बैटे हो वहतान लगाना कबीरा गुणा के जमरे में आता है अपने गुणाहों की माफी मांग कर उस बच्ची की पाकिजगी पर गौर करो कि तुम्हें अंदाज़ा हो कि तुम कौन सा हीरा गवां चुके हो चलो आफाक मजीद तमाशा नहीं लगाओ बच्ची के ससुराल का मामला है बिना हाशिर को देखे आफाक का हाथ थामे वो आगे बड़े थे आफाक का लाल चहरा गुसे की निशानदाई कर रहा था लेकिन आगाजान का हाथ थामना उसे किसी बड़े तमाशे से रोग गया था बीवी क्या हुआ है चहरे के रंग कहां छुपा कर आई हो गाजान ने धीमे से मुंताह की जानिब जुक कर सरगोशी की लेकिन शायद मुंताह सुल्तान वहां होते वे भी वहां मौजूद नहीं थी कमर पर यकदम इसमें सख्त गिरफ्त मजबूत करके मुंताह को अपनी जानिब मतवज़ करना चहां मुंताह यकदम होश की दुनिया में वापस लोटी और गाजन के जानिब मुंतावज हुई जी लगता है मौम की याद ज्यादा आ रही है गाजन की कयास आ रहाई की जी दोबारा दो लबजी जवाब दिये वो खामुश हुई दिलता चाह रहा था धाड़े मार मार कर रोए लेकिन वही एक वादे जन्जीर जो मुंताह सुल्तान के दिल्व दिमार पर लिप्टी हुई जो उसे रोके हुए थी दिल कर रहा यहीं से भगा कर ले जाओं आज तो सही से दीदारे यार भी नहीं हो पाया क्या ख्याल है भाग जाए इस जगे जहां आप और मैं हूँ और ये गहरी रात हो फर्माईशी अंदाज में कहकर इसने मुंताह को धहलाया नहीं प्लीज रिलैक्स पीवी कहीं नहीं ले जाता बस घर जाएंगे इसका उड़ता रंग देखकर गाजान में अपनी मजाग पर काबू पाया था सामने से आदे आगाचान और बाकी अफराद को देखकर मुंताह कजब टूटा और वो स्टेच से नीचे उतर कर जूबिया बेगम के गले लगी सक्ती से इसने जूबिया बेगम को थामा गहरे सांस इसके इस्तिराब की निशानी थी जूबिया बेगम सारा मामला समच चुकी थी मुंताह होश काइम रखो वन्ना तूफान आएगा अमी बेसाकता इसके मुंसे निकला नहीं, नहीं मुंताह हिम्मत, खुदारा, हिम्मत दो लब्स ही मुंताह सुल्टान को रोने से रोख गये थे सबसे बारी-बारी मिलती इसके चहरे पर सरदमोरी वाज़े थी गाजान भी सबसे खुश असलोवी से मिला इसका अंदाज ए इज्जत अगाजान को खुशी से दोचार कर गया में इन्तिखाब पर इन्हें फखर महसूस हुआ शाइना का हाथ नजर अंदास करके इसने गया शाइना को सुलगाया था मंताक हाथ थामे वो दोबारा उपर की जानी बढ़ा था जहां फोटोग्राफर्स का इन्तिजार कर रहा था बे जान डूह की मानी हिम्मत जमा की वो गाजान के साथ चलती जा रही थी बाहर की खामुशी किसे बड़ी तुफान का पेश खेमा थी साड़ी का पलो संभागती वो इर्द गिर्द देखती स्विमिंग पूल की जानी बाई थी हाशिर को पार्टी में ना पाकर उसे यकीन हो चुका था वो जा चुका है लेकिन उसों ये समझ नहीं आई थी कि उसे छोड़ कर क्यों चला गया लेकिन कुछ देर पहले आई मैसेज ने जवेरिया की सारी फिक्र खतम कर दी तन्यासाब पर सुकून हुए थे जवेरिया मैं दो दिन के लिए आट अफ सिटी जा रहा हूं तुम ट्रेयावर को कॉल कर दो वो तुम्हें ले जाएगा ओके मैसेज करके सने सुकून का सांस लिया और अब वो स्वेमिंग पूल के खरी हमदान के इंतजार में थी लेकिन अजाने वो कहा था यगदम किसी ने कमर से जकर कर उसे अपनी जानी खीचा एक चीख के साथ वो मुकाबल के वजू से डगराई चीख ना मना है कान के पास हमदान की सरगोशी सुनकर वो एकदम अपर सुकून हुई उफ हमदान तुमने मुझे डरा दिया गले के गिर्द बाजू हमाल करके इसने हमदान के कंदे पर सर रखा तुमर डर जा वाटा जोग हमदान का कहका बेसाखता था इतनी देर बाद क्यों लोटे लाड भरे अंदाज में कहकर इसने मजीद दूरी खतम की हमदान की गिरुफत भी इसकी कमर पर मजबूत हुई तुम्हारा सौकाल्ड हस्बिन यह मौदूद था वरना तुम बलाती हो मैं ना आता ऐसा हो सकता है एक गहरी गुस्ताखी केस ने जवेरिया की शिकायात दूर की दो दिन के लिए जा चुके है अब नजाने कब लोट कर आएं यह दो दिन फिर मेरे नाम है याद रखना भागने का सोचना भी मत धंकी आमेज अंदास में कहकर वो इसके चहरे पर जुका था मासूम चहरे के पीछे चुपी जवेरिया के शैतानियत शैद आज जाहर हो चुकी थी नजाने यह शैतानियत क्या क्यामत लाने वाली थी रिसेप्शन से फारिग होकर वो घर आ चुके थे गाज़ान एक एक अपॉर्टन कॉल की वज़े से फिलहाल बाहर गया था अगजान और बाकी सब महमार वापस जा चुके थे जूबिया बिगम की रितिजाई नजर ने उसे नजाने कैसे रोका था यह राज सिर्फ मुन्ताह सुल्तान जानती थी लाउंज में बैठे हो सब खुशकप्पियों में मगन थे लेकिन शायद मुन्ताह वहां मौजूद ही नहीं थी इसके थके थके चहरे को देखकर समरीन बिगम ने उसे उपर भीचा भारी कदम उठाती वो जब्त करती कमरे में दाख खुली कमरे में दाखिल होते ही सीधे हाथ से रुपटे को नोच कर इसने जमीन पर फिंका कानों में इसे जुंके इस तरह खीचे थे कान की लव में से खुन टबका चुड़िया उतारती वो हाथ जखमी कर बैठी थी दहकता चहरा सुर कांगारा हुट रहा था जब्त के जिन मराहल से वो आज गुजरी थी ये सिप मुंता सुल्टान की हिम्मत चानती थी आह जमीन पर बैठकर वो जोर से चिखी और दोनों हाथ जोर से जमीन पर मारे थी आज उसे किसी की परवा नहीं थी गाजान भी आजाए तो आज ये मातम बन नहीं होने वाला था क्यूँ? वो मेरे सामने आया क्यूँ? हर इमतिहान मेरे हिस्से में क्यूँ है? हर तकलीफ का तालुक मुझसे क्यूँ है? जिस चीज से नफरत जाहर की? वो मकाफात अमल की तरह सामने क्यूँ आ रही है? मैं इसी की इंतिहा को पहुँची वो अपने आप से सवाल कर रही थी मुझे मेरी कसम निभानी है मुझे नहीं जीना मुझे मरना है जोर से बार बार हाथ जमीन पर मारती वो ही जानी हो रही थी एकदम अपनी जगे से उठे दरास खंगालती तुनूनी हो रही थी हर दरास खंगाल चुकी थी लेकिन हाथ कुछ नहीं आया आकरी दरास खोले इसने फरस्टेट बॉक्स निकाला इसमें शायद कोई मेडिसिन थी मुझे ने तेजी से उसे जप्टा गोलिया सारी बाहा निकाल कर वो मुझ तक ले जाना ही वाली थी जब समरीन बेगम रूम में आई मुझे की हालत देखकर इसकी जबान को ब्रेक लगी यह आप क्या कर रही थी मुंता क्या हुआ है क्या हालत बना ली है कोई ऐसे भी करता है बादों से पकड़ कर उन्होंने मुंता कुछ जोड़ा मुझे नहीं जीना मुझे मरना है मुझे अपनी कसम निभानी है कैसी कसम मुंता और क्यों निभानी है क्या आप इतनी खुदगर्ज है कि अपनी कसम के लिए अपने माबाप को तकलीड दोगी इस रप को नाराज करोगी आंटी मुझे कुछ नहीं सुनना खुदा के लिए मुझे अकिला छोड़ दे मैं मर जाना चाहती हूँ मुझे नफरत है इस जिन्दगी से क्यों हर मर्तबा मैं ही क्यों क्यों हर बार मुझे आज्माय जाता है बेबसी की अतहा गहराईयो पर थी संमरीन बेगम को बेसाखता मुंताह पर तर्स आया अपने साथ ले जा चुका है मैं आपके बेटे के लिए मौज़ो नहीं हूँ मेरे खाली वजूद से इन्हें कोई खुशी नहीं मिलेगी आंटी आपको इस वक्त में एक कमजर्फ लड़की लगूंगी लेकिन मैं आपको सच बताना चाहती हूँ मुझे नहीं रहना मुझे आज़ादी दे दे आंटी मुन्ताह बिना समरीन बेगं की परवा किये बोलती चली गई लेकिन दाथ थी समरीन बेगं की जो अपनी बहु के मूँ से अपने बेटे की बर्बादी का सुन कर भी उसे तुटकान नहीं रही थी मैं जानती हूँ, आप इस वक्त बहुत तकलीफ में हो, लेकिन एक बार अपने बारे में सोचो, ये तकलीफ आप खुद अपने उपर जबरदस्त कायतारी कर रही हो, किसी ने आपको मजबूर नहीं किया, कि आप इस कमज़र शक्स के लिए रोग लगाओ, अल्ला पाक ने आ अपनी पसंद बनाओगी, तो देखना जिन्दगी आसान तर हो जाएगी, मुझे मेरे बेटे के साथ साथ अब अपनी बहु भी आजीज है, और मैं आपको कभी वलत रहा पर चलने का मौकर नहीं दूंगी, वो आपका माजी था, लेकिन गाजान आपका हाल, मस्तक्बिल अपने खुदा की रज़ा में खुश हो जाओ, एक बार गाजान की जाने बहुबत का हाथ बढ़ा कर देखो, सारे दुख तखलीफे खत्म ना हो जाएं, तो मुझे कहना कोई इस कबर को कुरेदना भी चाहें, तो इसके हाथ खाप के सिवा कुछ ना आएं, सीने से चिपक्यों समरीन बेगम की बाते सुनकर अपना हित्यसाब कर रही थी, इसकी खामुशी देखकर समरीन बेगम को सुकून महसूस हुआ, दिरे से इसका मन मोहना चेहरा थाम कर सा अपनी तकलीब से उसे ताफी हद तक कम महसूस हुई, क्या कोई इतना भी अच्छा होता, क्या दुनिया में अब भी समरीन बेगम जैसे लोग मौजूद है, जो दूसरों के एप उचानने के बजाएं, अपनी हमदर्दी, अपने अलफाजों से उसे धाप लेते हैं, ऐसे आरांदा सोट निकाल कर बैट पर रखे और बाहर की जानी बड़ी, गाजान के आने से पहले वो कमरा साफ करवाना चाहा रही थी, स्ट्रिंग पर गिरफ्ट मजबूत किये, माथे पर बल नुमाया किये, जितनी स्पिर्ट से गाड़ी दोडा सकता था, चला रहा था, मुन बच के सारे दावे उसे जूट लग रहे थे, हाशरी अली को आज अपनी नफरत सच लग रही थी, मुनताह सुल्तान मेरी नफरत बेजा नहीं थी, तुम शायद इसी काबिल थी कि तुम से नफरत की जाए, जोटी थी तुम, और नफरत है मुझे जूट बोलने वालों से, अपनी नफरत में वो सब शायद भूल चुका था, कि वो खुद भी तो ये गुनाह कर रहा था, जवेरिया से मुहपत का दावेदार खुद भी तो मुनताह सुल्तान को धोका दे चुका था, अपने अलफास पर उसे शायद अब भी पश्टावा नहीं था, प्लेट के अंदर राखिल हुआ, गिर्द से अटाई फिलेट उसे अपने जैसा ही लग रहा था, इतनी सफाई पसंद अब्यक के बावजूद, वो आज यहां गिर्द से अटे सोफे पर बैठा, सब आफसाफ न जाने कहा ठुपे थे, हाशिर के जहन में अगर कुछ हावी था तो बस मुंतहा सुल्तान, काजान का उसकी पुष्ट पर हाथ रखना, इसके साथ कदम कदम चलना, एक एक हरकत दिमाग में जैसे ओधम मचा रही थी, मुंतहा सुल्तान जूटी हो तुम, दोक के बाज हो, मेरे दिल में शायद कुछ नर्मी थी, तुम्हारे लिए ले लेकिन आज वो भी खतम हो गई, मुंतहा सुल्तान को कोसता, वो अपनी घल्दियां को ताहिया भूल चुका था, भूल चुका था कि वो जल्म की हद पार कर चुका था, शायद भी हाशिर अली हमदानी की आँखों पर पट्टी बंदी हुई थी, हाँ, फिर जमीर के आवाज को सुनना नहीं चाहता था, सिग्रेट पर सिग्रेट फूंकता, वो आज डर्द की इंतहा पर था, जवेरिया की ख्याल की जरासी भी रमक, इसके दिल वो दिमाग में नहीं थी, कमरे का दर्वाजा खुले, वो अंदर दाखिल हुआ, और सामने बेसाखता नजर गई, जहां बैट प अब तुम्हारे साथ नॉर्मल होने में टाइम लगेगा, एक नई जिन्दगी में दाखिल हुई है, और रिष्टा तुम्हारे लिए भी नया है, इसलिए नर्मी से इसे डेल करना, और आज की रिसेप्शन के बाद इसकी तब थोड़ी खराब है, मेडिसिन लेकर वो है, सर पर प्यार लिए वो कमरे की जानिब बढ़ गया था, बिना कोई आवास पैदा की वार्डरोग की जानिब बढ़ा, आरामदा ट्राॉजर शर्ट निकाल कर फिरेश होने वाश रूम की जानिब बढ़ गया, शावल लेकर वो बाहरा आया था और जाये नमाज लेकर इ हीमा लहजा, समझाने का अंदास बिलकुल जूबिया बेगम जैसा था, उनकी बातों पर गौर करती वो अब कुछ पर सुकून थी, जहन को जैसे एक सहरा मिल गया था, लेकिन अपने रिश्टे को आगे बढ़ाने के लिए शायद उसे बहुत वक्त चाहिए था, कमरे में खामुशी देखकर चौंकी, गाजान की कोई हरकत उसे महसूस नहीं हूँ, जरासर रुक मौर कर इसमें नजर चारों तरफ दोड़ाई, एक चानिब गाजान चाहिए नमाज बिच्छाए, नमाज पढ़ने में मगन था, मुन्तहा को शक्स अलग दुनिया का बासी लगा, हना के तकलीफ में इनसान रब को याद करता है, लेकिन वो शक्स अपनी खुशी में भी अपने रब को राजी कर रहा था, मुन्तहा को एकदम शर्मीन दगी ने घेरा, कमफर्टर हटाए, इसने पाउं में चपल अर्सी और वाशूम में वजू करने बढ़ गई, बहार नि मुन्तहा को ना जाने क्यों लगा कि उसे अकिला करना चाहरा है, ताके वो नमाज अदा कर सके, सर जखक कर टक कर इसने नमाज शरू की, और पूरी तरह इसमें मशगूल हो गई, दूआ के अंदाज में हाथ उठाती आँखों में, खुश्क हो चुके आंसु दो बारा बहे अपनी ले महज इसने सबर मांगा, कोई दूआ, शायद इसके जहन में बाकी ही नहीं थी, जाय नमाज समेट कर उठी हाथ में खराशों की वज़े से दर्द की टैसे महसूस हो रही थी, गला भी शायद चीखने की वज़े से खुश्क हो गया था, पानी की तलाश में इसने रोकती वो रूम से जा चुका था, बैट की किनारे पर बैट कर वो गाजान का इंतिजार करने लगी, गाजान की गेर दाश तबी में की गई नेकी ने मुंताह को भी जगा दिया था, वरना आज, वो अपने गम में गफलत भरी नीन सो जाती, कुछ देर बाद पानी लाकर पर रखा, मुंताह ने पानी लेना चाहा, लेकिन गाजान ने गिलास पहले इसके जाने बढ़ाया, गिलास पकड़ते ही मुंताह की उम्लिया, गाजान की उम्लियों से मस्वी थी, दिल की धरकन यंग्दम बढ़ी लेकिन खुद पर काबू पाय, इसने गिलास थामा था, बीवी, ठेरे, मैं मेडिसिन देता हूँ, मौम ने बताया है कि आपकी तब्याट ठीक नहीं है, काजान का केरिंग अंदाज मुंताह को ना जाने क्यूं अलग एहसास दिला रहा था, बच्चों की तरह उसे ट्रीट करता, वो उसे अच्छा और बुरा दोनों लगा, नहीं मुझे जरूरत नहीं है, मैं सोना चाहती हूँ, एकदम सपार्ट अंदाज में कहकर इसने करवट बदली, काजान के माथे पर बेसाखता बल नुमाया हुए, इसका सपार्ट अंदाज काजान को बहुत कुछ बावर करवा गया, गिजला इस साइप पर रखे, वो दूसरी ले जा, पसंद करता हूँ, धीरे से कहकर वो आँखे मून गया, उन्तहा इसके अंदास पर हका बकार रह गई, इसकी ग्रफत से निकलने का ख्याल भी बाकी नहीं रहा था, कमरे में आते हिसमें कोट उतार का जमीं पर फेंका और टाय की नौट डिली किया वो सोफिप पर गिरा था, मारिया सहमी सी वार्डरॉप की जाने बढ़ी, आज हाशर की की गई गई हरकत और जबान दराजी ने मारिया को दहला दिया था, उसे अपना रिश्टा खत्रे में महसूस हो रहा था, हाशर की खुद गरजी को सोचती वांखे नम कर गई, बेसाखता, मूँ से सि पकालन चाहा लेकिन उसकी एक तीकी नजर ने मारिया की हिमत को खतम किया, मारिया के आवास सुनकर इसन सोक आउको कि संग, मारिया को ध्म की आमेज उंदाज में कहा, खुदा का बासता है मारिया, अपना रोना स्टार्ट मत करना, मैं इस वक सोचने समझने की कैفی decorated से बाह हो रहा था बुखार की हिद्दत शायर ज्यादा हो गई थी एक तीखी नज़र डाले आफाक बैट की जानिब बढ़ गया हाशिर के कलीज अलफास अब तक इसके दिमांग में गुंच रहे थे जैसे जैसे सोच रहा था दिमांग में खून का फिशार बुलंद हो रहा था मार आफाक ने फोरण हार जटका था मारिया की आँखों से बेसाकता आंसुब है आफाक की बेयतिनाई शायद दोबारा बढ़ने वाली थी आफाक की माफी के बावजुद इसने माफ ना करके शायद छोटे पन का मुझारा किया था या आफाक के शायद नेक नियाती ही थी कि वो हाशिर की गलीज बाकवास के बावजुद मारिया को उफ तक ना कह रहा था हिम्मत करके से दोबारा आफाक को छोना चाहा लकिन इस बार जटके से मुड़ा मारिया खुदा का वास्ता है मुझे अकेला छोड़ दो मैं नहीं चाहता कि हमारे दर्मियान लड़ाई का मौ मीन तो अभी आँखों से कुसो दूर थी एक दूसरे से मूँ मोड़े और दोनों एक ही बात सोच रहे थे मौम हमदान कहा है कल से नजर नहीं आया नाश्टे की टेबल पर बैठे इसने सम्रीन बेगम से इस्तिफसार किया इस लड़के की मुझे कुछ समझ नहीं आती नज जाने कब निकल जाता है कह रहा तक कि दोस्तों की तरफ जा रहा हूं दो दिन में लौट आउंगा अब ना जाने कब वापस आई सम्रीन बेगम की बात सुनकर मुझे को नजाने की सुकून महसूस हुआ एक सोके मॉम आ जाएगा हाँ आ तो जाएगा लेकिन इसकी लापरवाई बहुत बढ़ गई है नो मॉम आप गलत सोच रही है इसने जिस तरह न्यू कमपनी को समाला है इसकी हिम्मर की दाथ देनी चाहिए बहुत समाददार है लाओ बाली है लेकिन समझधार भी है अर हाँ माम वो आपका बेटा बाद में पहले मेरा भाई है इसके बारे में एक लफ़ नहीं सुन सकता काजान ने मस्मी संजीद्गी से समरीन बेगम को टोका मुन्तहा को काजान की बात कुछ अच्छी नहीं लगी थी शायद उसे अपने भाई के करदो रोतों का अंताजा नहीं था मुन्तहा आज आपने अपने घर जाना है समरीन बेगम के सवाल पर इसका हाथ थमा हलक में गोया निवाला अटका एक दम से खासी आई थी शिद्ध ते गिरियां से खास्तियों काजान को दहला गई बीवी वाट हैपने पुछ तसहलात इसने गिलास मुन्तहा के लबो पर लगाया जैसे मुन्तहा ने फौरन थामा और पानी पिया फिकरमंदी के आसान गाजान के चहरे पर वाज़े थे मौम कुछ नर्म बनवाए मुन्तहा के लिए सब ठीक नहीं है बुआ बुआ एकदम गाजान चिलाया क्या हुआ गाजान बेटा सब ठीक तो है किचन से बुआ बरामद हुई और आते ही गाजान के जानिब देखा बुआ ओमलेट में किया डाला था गाजान के लिए तीखा था खांसमा का सांस गोया खुशक हुआ कुछ भी नहीं बेटा मुन्तहा ने सांस रोके गाजान का चहरा देखा इसकी फिकर का अंदाज मुन्तहा को कुछ अलग लगा रात को तीखी अंदाज में बात करने के बावजूद काजान इसे नॉर्मली बर्ताव कर रहा था बेटा मुंताज ठीक है आप रिलेक्स हो जाएं समरीन पेगम ने मामला समालना चाहा मामा ऐसे कैसे ठीक है बुआ आएंदा आप खाने पीने का ध्यान रखियेगा मेले कुछ हुआ ही ना हो समरीन पेगम अपने बेटे के दीवान की देखकर दहली थी नजाने क्यों इन्हें सच चुपाने पर और सुकून महसूस हुआ अपने ख्यालात पर काबो पाकर उन्होंने मुंताज के जानिब देखा नजाने इसके जाने के बाद टेबल की दुनिया वीरान लगी कोड पहने वो समरीन पेगम के आगे सर जुकाए इनसे जाने की अजाज़त मांग रहा था मस्कुराते वे नोंने सर पर हाथ फिरा एक नजासीरियो के जानिब डाल कर वो बाहर के जानिब बढ़ गया था अपने सौकॉल्ड हजबेंट से पूछ लेती कि आखिर बेना बताए क्यों चला गया पहलो में जवेरिया को बिठाया सिगरेट को हाथ में थामे इसने जवेरिया के जानिब तन्जिया नज़र डाली आ जाएंगे जल्दी और अगर पूछा तो सर पर चड़ जाएंगे और ऐसा मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि वो मेरे सर पर चड़ कर नाचे पस एक मरताब मेरा काम हो जाए फिर देखना ऐसी हालत करूंगी किसी पर एतिबार करने से सव बार सोचेगा गिलाज़त बक्ती वो भूल चुकी थी कि जिसके बारे में बात कर रही वो कोई और नहीं इसका महरम है वैसे तुम्हारा तो आने का कोई रादा नहीं था फिर इतनी जब दी लौट कर क्यों आए जवेरिया ने एक नज़र हमदान की जानिब टाली जवेरिया इस वक्त मेरा कोई रादा नहीं था कि मैं अपना मूट खराब करूँ इसलिए बाहे महरमानी अपनी बक्वास बंद कर लो ओके जवेरिया ने फौरण उसकी बात मानी नज़ाने हमदान में ऐसा क्या था जो जवेरिया जैसी लड़की भी उसकी बत्तमीजी को वरदाश कर लेती थी हाशिर की जरासी बात पर भड़क जाने वाली जवेरिया उफ जिया हमदान की बाते आराम से सह लेती थी शायद महबत की गहरी रमक जविजया जैसी दुके बास लड़की में भी मौजूद थी बैग में चंड जोड़े डाल कर इसने अपनी तैयारी मुकमल की कुछ खास तैयारी थी नहीं जो वो कर लेती गाजान की आज की फिकर नजाने मुन्ता को नया एहसास दिला रही थी जरासी खांसी पर इसने इतना वबाल मचा दिया था तो नजाने आगे जा कर क्या हाल होता मुंताह गाजान को सोचना नहीं चाहती थी लेकिन नजाने क्यों इसकी यादे दिमाग को टकर रही थी सोचों में उन्जी उबाल करने के जानी बड़ी जहां गाजान को इसने जाते देखा विंडो खोल कर वो बाहर आई और ग्रिन के पास खड़ी हुई ताजा हुआ का ढूगा मुंताह के बान इसके चहरे पर विखेर गया सामने का मनज़र मुंताह को खुशगवारी का एहसास दिला गया लॉन में लगे सुख गुलाब और इंकी डिजाइनिंग में मुंताह की उदासपन को पल भर में जायल किया वसीवा अरीज लॉन को एक जानिब से अलगी अंदाज से सजाया गया था लेकिन इससे पहले वो मजीद खुश होती गेट से अंदर आती हमदान को देखकर इसके माथे पर बल नुमाया हुए टी-शिट के उपर रिड स्लीलेस जॉकिट के साथ बलू पैंट पहने वो मुंताह को नहायत नागवार लगा एक दम इसने पीछे हटना चाहा लेकिन हमदान की नजर इस पर पढ़ चुकी थी दूर से इसने हाथ हिलाया था इसके चहरे पर मौजूद छैतानियत मुंताह दूर से भी देख सकती थी सर जटक कर वो अंदर की जानी बढ़ गई इसकी शकल वो मज़िद देखना भी नहीं चाहती थी ना जाने क्यों मुंताह को हमदान की जानीब से एक खत्रे का एहसास हो रहा था कमरे में आकर वो सोफे पर बठी ही थी कि मुबाइल की रिंग ने उसे अपनी जानी मतवज़े किया साइट टेबल से मुबाइल उठा इसने स्क्रीन डॉशन की जहां गाजान का नंबर जगमगा रहा था मेडिसन साइट ड्रॉव में मौजुद है उसे खा लीजिएगा वो खाल की हिद्ध कम हो जाएगी मुंताह को शदीद हैरत का जटका लगा यानि उसे इस हद तक मुंताह की फिकर थी सुन सी खड़ी वो बस मैसेज देखती रह गई जवेरिया मेडम कहा है घर में दाकी लोती उसे घर में खामोशी महसूस हुई कि चर्म मौजुद खानसमा से इसने इस्तफसार किया वो साइब जी कल रात से वापस ही नहीं आई हाशिर को हैरत का शदीद जटका लगा अगर उग घर नहीं आई थी तो कहां थी एकदम हाशिर को परिशानी नहीं गेरा अपनी गुस्से में वो जवेरिया को नजर अंदास कर चुका था इसके नंबर पर कॉल करके इसने जवेरिया का हाल पोछना चाहा लेकिन शायद दूसरी जानिक से जवाब मौसूल नहीं हो रहा था हाशिर की परिशानी मजीद बढ़ी मजीद एक दो कॉल किये इसने इंतजार किया लेकिन कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ इससे पहले वो बाहर के जाने बढ़ता जवेरिया दाफ़ी दर्वाजे से अंदर आती नजर आई जवेरिया का रंग भी पल भर में फक हुआ हाशिर के इतनी जवड़ी आने के उसे उमीद नहीं थी माथे पर एकदम पसीना टमका हाशिर की नजर भी इसी पर थी एकदम वो आगे बढ़ा हों जवेरिया के करीब आया कहां थी तुम हाशिर के लहजे में एक सखती थी वो मैं एकदम जवेरियस के सीने से लगी हाशिर मेरे अम्मी ने मुझे अपना लिया वो कर रात आप मुझे छोड़ कर चले गए थे तो मेरे रुकने का जवाज बागी नहीं रहा तो मैं भी वहां से निकल आई अम्मी की याद बहुत आ रही थी मुझसे बरदाश्ट ना हो सका और मैं उनके जाने चली गई थोड़ी सी नाराज़गी के बाद वो मान गई हाशिर कल मेरा जाना शायद तैथ था और देखे मेरी अम्मी ने मुझे अपना लिया हाशिर में बता नहीं सकती कि मैं इतनी खुश हूँ जवेरिया कमस कम तुम मुझे आगाहत तो कर देती आइंदा बिना बताए कही मत जाना हाशिर के बाद वो अब भी पहलू में थे जवेरिया ने आँखे मैट कर गहरा सांस लिया जैसे बड़ी परिशानी से सर से टली हो ओके आइंदा नहीं करूंगी पर आप इतनी जल्दी लौट आए जवेरिया ने सर उठा कर हाशिर के जानी देखा हाँ बस लौट आया खेर मेरी आज मिटिंग है मुझे जल्दी जाना है मैं फिरेश होकर आता हूँ जवेरिया भी गहरा सांस लिये सोफिर पर दराज हुई अपनी समझदारी पर वो बेसाखता मस्कुराई और हमदान को सोचते आँखे मुंदी हाई मॉम क्या हो रहा है घर में दाकिल होते ही हमदान उची आवाज में पुकारा समरीन बेगम जो नियूस पेपर की जाने मतवज़ थी हमदान की आवाज सुनकर चौंकी आ गए नवाब सहाब गिलासे नीचे की उन्होंने तीकी नज़र हमदान पर डाली या मॉम आपके सामने हूँ क्या हुआ सब ठीक है ना हमदान का लहजा शरारत आमेज था तुम्हारे होते वे कुछ ठीक हो सकता है तुम्हारी हरकते कब सीधी होगी रिसेप्शन के बाद आज तुम्हें टाइम मिला है यहां आने का समरीन बेगम ने इसके सवाल को नजरनदास किये अपना सवाल किया अब मुझे मासूम ने क्या कर दिया हमदान की मासूमित काबल दीद थी सब कुछ तुम ही ने किया है गाजान को देखो दूसरा दिन है शादी का लेकिन उ फिर भी आफिस गया है क्योंकि इसके लिए बिजनस भी इतना हम है जितने बाकी काम है उसे अपनी जिम्मेदारी का हिसास है और एक तुम हो कि जिसे लाओ बाली पन के लाओ कुछ आता ही नहीं और अगर इसके सामने में तुम्हारे बारे में कुछ कह दू तो तुम्हारे लिए कुछ सुन ही नहीं सकता क्या करूं मैं तुम दोनों भाईयों का सम्म्लिंग बेगम की बात पर इसका कह कहा बेसाखता था मॉम भाई किसका है हमदान सिद्धी की का भाई जब हमदान के मुँसे उसकी बुराई नहीं सुन सकता तो बाकियों से कैसे सुनेगा जानती हूं मैं तुम्हें भी और तुम्हारे भाई को भी लेकिन हमदान बेटा ऐसे नहीं चलेगा आपको अपनी जिम्मेदारी महसूस करनी चाहिए गाजान आपकी कोताईयों को नजरन्दास कर देता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप गलती पर गलती करें और गाजान उन गलती उपर परदा डालता रहे आपको भी अपनी जिम्मेदारीों को महसूस करना चाहिए वरना आप जानते हैं कि मैं गाजान कभी लिहास नहीं करूंगी नो मॉम आप भाई को कुछ नहीं कहेंगी आपने जो कहना है मुझे कह ले लेकिन भाई को नहीं हमदान ने फॉरन समरीन बेगम को टोका वो मेरा भी बेटा है और उसे कहने का हक है मुझे मॉम प्लीज आप जानती है भाई को अगर कोई कुछ कहे तो मुझे से बरदाश नहीं होता और अगर कोई मुझे कुछ कहे तो भाई बरदाश नहीं करते एकदम हमदान चौंका था दिमाग में शेयतानी ख्यारात ने अपना अडेरा जमाया अगर भाई मॉम के मुझे मेरी बुराई नहीं सुन सकते तो मुझे के मुझे तो कतई नहीं सुन पाएंगे इसका मतलब अगर मुझे को डराया भी जाए तो वो कमसकम भाई को नहीं बताएगी और अगर भाई को बता भी दे तो वो यकीन नहीं करेंगी हमदान कहा खो गए समरीन बेगम ने इसका बाजु हिलाया कुछ नहीं मौम मैं फिरेश हो कराता हूँ और टेंशन ना ले मैं अपनी जिम्मेदारी समालने वाला हूँ बस आप इंतजार कीजिए मेरे कारकुर्दा की देशनी लाइक होगी हमदान कंदाल चैलेंजिंग था देख लेते हैं जवाबन समरीन बेगम ने भी तेवरी चड़ाई थी सिर्या चड़े वो उपर आया अपने कमरे की जाने वो मुड़ने ही वाला था कि इसके दिमाग को मजीद शैतानियत सुजी वापस मुड़े और मुन्ताह के कमरे की जाने बाया दर्वाजे पर नौप किये इसने अंदर आने की इचाज़त मांगी मुन्ताह को समरीन बेगम का गुमान हुआ था ये इस कहकर उमबायल एक जाने बरके सोफे पर आकर बैठी दर्वाजा खोले वो अंदर आया मुन्ताह की नज़र बेसाफता सामने उठी और माथे पर तेउरी नुमाया हुई तुम यहां क्या लेने आये हो मुन्ताह का अंदास सपार था हमदान की बेबाग नज़रे मुन्ताह पर गड़ी मुन्ताह को उन नज़रों के से कोफत महसूस हुई इसने बेसाफता कंदों पर डुपटा फैलाया भाबी जी कैसी है हमदान का लहजा गहरा था तुम जाओ यहां से मुन्ताह ने जवाब देना जरूरी नहीं समझा लो ऐसे कैसे जाओं अपने सवाल का जवाब लेकर ही जाओंगा हमदान बजित था मेरे पास कोई जवाब नहीं जाओ यहां से मुंताहा ने रुक मोरा लेकिन हमदान अपने कदमों पर जमा था भाबी जी इतना गुस्ता क्यों आ रहा है आपका एकलोता देवर हूँ कुछ हक तो मेरा भी बनता है क्या आप से हाल एहवाल पुछू गर्दन पर हाथ फेर कर वो चन कदम आगे आया हमदान यहां से चले जाओ वरना मैं आंटी को बुला लूँगी जवाबन मुंताह चिलाई थी हरे भाबी जी आप तो कुस्ता कर गई नेके का शायद जमाना नहीं रहा बहरे याद आदी हो जाईए तो कि मेरा भाई मेरे बकर सांस भी नहीं लेता और शायद मुझे लगता है आके जाकर भाई से आपके जगड़े भी इसी वज़े से होने वाले है वो क्या कहते हैं एकदम हो सोच में ढूबा और हाँ याद आया नंद का किरदार अदा करने वाला हूँ तयार हो जाईए अपने थपड का बडला सूच समेट लेना है आखे में उसका लहजा धमकी आमेज हुआ शेट आप एंड आउट मुंतहा चवाबन चिलाई थी तुम जो भी बकवास करो लेकिन अपना बडला में ले कर रहूंगा मुली उठाए इससे वहान किये तो कमड़े से निकलता चला गया इडियट मुंतहा ने जैसे इसकी धमकी हवा में उड़ाई थी ऐसे लोगों से निमटना उसे अच्छे से आता था हमी मारिया कहां गई आफाक दर्वाजा खोलकर अंदर दाखिलोगा जहां जोबिया वेगम नमाज अदा कर रही थी सलाम फेकर उन्होंने आफाक की जानिब देखा जोहर का वक्त हो चुका था लेकिन मारिया का कुछ पता नहीं था सुबह जब इसकी आँख कुली तब भी मारिया मौजूद नहीं थी बुखार के वज़े से उठकर बाहर नहीं आ सका था लेकिन अब शाहद इसकी हिम्मत जवाब दे गई थी उल्जे से हुलिया में वो जूबिया वेगम के कमरे के चानिब आया था बेटा और फिर्दौस भाबी के घर गई है पचा रही थी लेकिन तुम शायद अपने कमरे में चले गए जी अम्मी आफाक ने यक लफजी जवाब दिया आफाक को अपनी गल्ती का एहसास शिद्ध से हुआ आफाक बाद सुनो और जो मुड़ने ही वाला था कि जुबिया बेगम की आवाज ने इसके कदम रोके यहाँ मेरे पास आओ जुबिया बेगम ने उसे अपनी जानिब बिलाया कदम उठाता उजुबिया बेगम के पास बेटा देखो बेटा मैं जानती हूँ कि हाशी ने गएर एकला की हरकत की है इसमें मुन्धा को बदनाम करने में कोई कसर नहीं रखी मुझे हर पल ये धरका लगा रहता है कि अगर गाजान को सचाई पता चली तो नजाने क्या होगा हर वक्त बस इस रख के आगे एक फरियाद है कि मेरी बच्ची का घर सलामत रहे इतनी सी उमर में हजारों दुख सह चुकी है गाजान के एक लाग से तो नहीं लगा कि वो कोई ऐसा वाविला करे का लेकिन फिर भी नजाने क्यों दल्का लगा रहता है फिर वो मामला मैंने अपने रख पर छोड़ दिया है पर तुम क्यों अपना रिष्टा मारिया के साथ खराब कर रही हो इस बच्ची का क्या खसूर है कि इसने अपने भाई को मजबूर किया था ये सब करने के लिए जूबिया वेगम के सवाल पर उंचौंका अमी ऐसा कुछ नहीं है आपको गलट फ्हमी हुई है आपक नहीं जुटलाना चाहा आपक मैंने तुम्हें जूट बोलना कभी नहीं सिखाया और तुम चाहो भी तो जूट नहीं बोल सकते तुम्हारा ये चेहरा सब कुछ बयान कर देता है उल्ला जवाब हुआ तुम इस बच्ची को सजा दे रहे हुँ उसे तो अच्छा था तुम उसे अपनाते ही ना कमस कमो आज अपने घर में खुश तो होती जूबिया बेगम की बात सुनकर गोया आफा को अपना सांस कुकता महसूस हुआ ये सोच ही उसे धहला गई कि अगर मारिया किसी और की होती तो ना जाने वो क्या होता अमी फिलीज आफा आपने इलतिजा की इस बच्ची के हुकुप पूरे करो आफा वरना कल अपने रब के हुजूर खड़े नहीं हो पाओगे मारिया की सादत मंदी का अंदास इस बात से लगा लो कि उसे हजारों शिकवात होने के बादूद इसने लिखरा आशाने समाला है तुम्हारी बेरोको की को सहते वो सहते इसने अपने आपको लहुलान कर लिया लेकिन मूझ से आहा भी नहीं निकाली मुन्ताह की तकलिफ को अपनी तकलिफ समच कर खुशियां अपने उपर हराम कर ली अब मजीद इससे कितनी कुर्बानी चाहते हूँ अब कितने अम्तिहान बाकी है तुम्यार हाशिर में मुझे कोई फाक नहीं नजर आता इसने तो मुन्तहा को जलील खौर करके छोड़ दिया लेकिन तुमने तो जैसे किसम खाली है जलील खौर भी करना है और छोड़ना भी नहीं है आफाक मेरी एक बात हमेशा याद रखना हर इनसान ने इस रब के आगे जवाबता होना है हर इनसान का फैल उसके साथ है हाशिर का फैल इसकी कमजर्फी को जाहर कर गया अब तुम सोच लो तुम्हारा फैल क्या जाहर कर रहा है आफाक को शदीद नवदामत ने घिरा था समझ बूच रखने के बावजूतो बेवकूफो जैसी हरकते कर चुका था जूबिया बेगम की बात इस तीर की तरह लगी वाकि है हाशिर और इसमे कोई फ़र्क नहीं था अगर हाशिर ने मुंता तो सरे आम जलील किया था तो आफाक ने भी तो उसे जलील खौर किया था कुछ दिन पहले माफी का दावेदा दोबारा वही गलती दोहरा गया था हमी आपने तो मुझे नजर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा हाथों को घुरता और शर्मसार लहजे में बोला अपने अलफाज और अपने रवये से मैं जितनी तकलीफ उसे दे चुका हूँ अभी मुम्किन नहीं कि ओ मुझे माफ करे अमी आपने मुझे आज जमीर के अदालत में खड़ा कर दिया है चाहूं भी तो अपना इस्तिसाब नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरी कोटाया उतनी ज़्यादा है कि इनकी गिंती मुम्किन नहीं दूआ किजेगा कि मुझे माफ कर दें क्योंकि उसका जर्फ बड़ा है और मेरी माफी बहुत चोटी आपाक के लहजे के नदामत जूबिया विगम की आँखें नम कर गई मैं जानती हूँ ये मुश्किल तो है लेकिन अगर तुम्हारी माफी सची हो जी अम्मी मजीद वो कुछ नहीं बोल पाया अल्ला मदद फर्माएगा जाओ फिरेश हो जाओ में मेडिसिन भेशती हूँ मुन्ताब भी आने वाली है और इसके साथ गाजान भी होगा इसलिए तुम्हारी मौजूद की घर में जरूरी है आज मारिया को वही रहने देना खेर मुन्ताब की मौजूद की में वो तो यहां ही पाई जाएगी लेकिन रात वो वही गुजारेगी बाकिये तुम्हारी मामलात है तो तुम खुद देख लेना जूबिया बेगम ने हाथ को थपक कर उसे जाने की जाज़त दी थी ठके कदमों से वो चलता अपने कमरे की जानी बढ़ गया कमरे में दाकिल होती ही इसने मुंतहा को तलाशना चाहा जो एक जानी सोफी पर धुले चहरे के साथ गहरे नीले रंका शलवार सूट और नीले ही रंका टुपट्टा अपने इर्द की लपेटे बालों की चुटिया बनाए बैठी थी गाजान को उसकी साथकी पर हैरांगी हुई बीवी आप रेडी नहीं हुई गाजान के सवाल पर वो चौंकी और नजर बेसाफता उठी जो अपनी तपिश जदा नजरों से उसी की जानिब मुदवजे था एकदम मुंतहा सिम्टी थी बारी कदम उठाता वो इसकी जानिब आया और हाथ इसकी जानिब बढ़ाय मुंतहा ने सवाल ये नजरों से इसके जानिब देखा आपके इशारे से इसने मुंतहा को हाथ थामने का इशारा दिया मरती ना क्या ना करती कि मुजदाकिस ने गाजान का हाथ थामा जटके से उसे खड़ा किये और अपने रूबरू लाया क्या हुआ आप रेडी क्यों नहीं हुई पहला सवाली मुंताह को लाजवाब कर गया क्या इसकी तैयारी गाजान को नज़र नहीं आ रही थी मैं रेडी हूँ चले मुंताह ने जवाब दे का कदम आगे बढ़ाए लेकिन गाजान ने उसके कदम रोके मुझे तो आपकी तैयारी कुछ खास नहीं लग रही मुझे साज़गी पसंद है मुंताह ने जवाब दिया लेकिन मुझे रंगों से इश्क है जवाब फौरण हाजिर था रंग मुझे बेसुकूनी देते हैं एक और बहाना हाजिर था मैं सुकून की वज़े बना दूँगा इधर भी फौरण हर बात का हल मौजूद था देर हो रही है मुंताह ने धीमे से कहा मजीद जवाब किसमे हिम्मत नहीं थी हाँ देर दो हो रही है लेकिन इतनी भी नहीं कि आप सादे से हुलिये में जाएं आईए मेरे साथ हाथ थाम कर उसे ड्रेसर के खरीब लाया मुंताह को चेर पर बिठा कर वो सामने खड़ा हुआ और ड्रेसर से एक रेट लिपस्टिक मुंताह की जाने बढ़ाई मुंताह ने उसे धामने की जहमत नहीं की गाजान ने मजीद मुंताह के नजदी की बढ़ाई बीवी उसे लगा लीजए वरना अगर मैंने लगाई तो आपका फेस खराब हो जाएगा जूम आईनी बात पर मुंताह का धरका था कामती हातों से इसने फौरण लिपस्टिक लबो पर लगाई डंकी का सर होते देख गाजान की मुस्कुरहाट वाज़ थी सुरुक लबो पर लिपस्टिक ने गोया बहार खिलाई गाजान की नजर बहकी थी लेकिन फौरान अपने जजबात को काबू किये इसने मुंताह को उठाया साइड ट्रॉ से गोल्डन ढुटके इसने मुंताह की जानी बढ़ाए लेकिन यहाँ भी जिद मतवाब का थी गाजान ने बिना इसकी जानी देखे रुक मौड कर कान में जुमका अटकाया मुंताह यकलक हैरान हुई थी दूसरे कान पर अमल दहराए इसने मुंताह की आवारा लटो को कान के पीछे उड़सा अर्धी में से सरगोशी की अब लग रही है गाजान की मुंताह चले आ जाए अब बहुत देर हो रही है मुंताह ने हैरानगी से इसकी जानिब देखा यानि अब पांट मिनिट में उसे देरी का हिसास हो गया था इसकी चाला की पर वो हक्की बग्की रह गई यार हक्का बग्का होना चाहिए था यहां तो हक्की बग्की लिखा होगा है बिना इसकी सुने गाजान के इसके दिल पर अपने कदम जमा रहा था और मुंता को यही खत्रा लाहक था कि कहीं इसकी बेहसाब महबत मुंता सुल्तान को बदल ना दे सीडियों से उतरती और बस एक ही जिद में थी इसने सोच लिया था आखरी दम तक अपने दिल के कुफल बन रखेगी गाजान का दाखला इसके दिल के दर्वाजे पर बन था और बन रहे का लेकिन वो भी गाजान सिद्धी की था दिलों पर हुकूमत करना जानता था अब नजाने जीत किसकी मतवक्का थी और हार किसके हाथ आनी थी हाशिर अभी तो आप आए थे और अभी फिर जा रहे हैं हाशिर को नकसक सा तैयार देखकर जवेरिया ने इस्तिफसार किया बताया तो था कि एक जरूरी मीटिंग है सपार्ट अंदाज में जवाब देकर वो दोबारा टाई की नौट सेट करने लगा जवेरिया ने फौरन इसके सामने आई और टाई पर हाथ रखकर उसे सेट करना चाहा कल शायद आपने कोई वादा किया था जवेरिया का अंदाज उमाईनी था मैंने कोई वादा नहीं किया हाशिर ने इसके हाथ अटाने चाहे लेकिन जवेरिया ने बाजो गर्दन में हिमाईल किये हाशिर क्या हुआ है आप बहुत परिशान लग रहे हैं जवेरिया के लहजे बेचेनी थी जवेरिया आइंदा बिना बताए ये हरकत मत करना हाशिर के लहजा दो टोक था जवेरिया का सवाल को इसने पल भर में पलटा था जवेरिया का रंग तीका पड़ा कैसी हरकत अपनी म मौम के घर जाने वाली हरकत कमसकम तुम मुझे एक कॉल ही कर सकती थी लेकिन तुमने वो भी जरूरी नहीं समझा हाशिर मैंने ट्राइ किया था लेकिन आपका नंबर नौ ट्रिचेबल था जवेरी ने बहाना घड़ा खर जो भी है आएंदा ख्याल रखना मैंने कभी तुम कोई पाबंदी नहीं लगाई और ना कभी लगाऊंगा और मुझे तुम पर खुद से ज्यादा यकीन है कोशिश करना कभी मेरा यकीन ना तूटे हाथ अटाकर इसने कोट पहना महबत न सही एतिवार ही सही जवेडिया की मुझे से बेसाफ़ता निकला हाशिर ने एक नज हमदान को सोचते इसने गाड़ी करुक एल के कंपानी की जानी मोड़ा था मुझे तुम्हारी डील मनजूर है लेकिन शर्ट ये के एक हाथ दोगी एक हाथ लोगी बिजनिस टाइकोन किसी के सामने ना धुटने वाला शक्स हाशिर अली हमदानी आज शयाद भीक मागने ला लेकिन इतना जल्दी करेंगे मुझे अंदाजा नहीं था लाइबा ता मस्कराना मस्कुराई थी काम की बात पर आओ फालतु बातों के लिए वक्त नहीं है हाशिर कलहजा अटल था वेल आपको बदले में क्या चाहिए आप तो पहले ही मालदार शक्स है लाइबा का सवाल मकमल की मुझे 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 कोई परवा नहीं लेकिन मुझे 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 क्यों चाहिए और इस बात से तुम्हे कोई मतलब नहीं होना चाहिए क्यों मुझे क्यों चाहिए बदले में तुम जितनी रकम चाहोगी तुम मिलेगी हर आफर तुमारे पास है जो चाहो खुबूल कर लो खुदगर्जी की इंतहा थी अकल समझ रखने वाले दो अफराद आज किसी की बरबादी की संगीन प्लैनिंग कर रहे थी अगर आपको मुन्था सुल्तान चाहिए तो मुझे भी बदले में गाजान की बरबादी चाहिए पैसा मेरे लिए सानवी हैसियत की मानिन है ना पहले मैंने उसे एहमियत दी है ना अब दूंगी और बदले में मुझे क्या चाहिए ये इस इस वक बताऊंगी जब गाजान से दिकी की बरबादी देख लूंगी ठीक है उसकी बरबादी ते है हाशिर ने जैसे लाइबा की बात को एहमियत दी थी डन लाइबा ने हाथ आगे बढ़ाया लेकिन हाशिर की तीकी नजर ने उसे हाथ नीजे करने पर मजबूर किया था फिर मुलाकात होगी बिना एक नजर इस पर डाले वो कोट को ढटक कर आफिस से निकलता चला गया फ्रंट सीट का दर्वाजा खोल कर गाजान ने मुन्तहा को पैटने का इशारा किया जो पट्टा समाले और फ्रंट सीट पर समार ही दूसरी जानिब से भी गाजान ने आकर ड्राइविंग सीट समाली थी सया सड़क पर नजर दोडाती वो गाजान की मौजूदकी को इग्नोर करना चाह रही थी लेकिन गाजान की मौजूदकी में यह नामुम्किन था सीडी पिलियर आन करके वो सीधा हुआ इतना तुम को चाहूंगा तुम पागल हो जाओंगी देख लेना गाने की बोल गाजान की दिल के जजबात की अकासी कर रहे थे मौन्तहा का दिल तेजी से धड़का बीवी देख लेना दो लबस कहे कर गाजान ने मौन्तहा का दिल धड़काया बेसाफ़दा इसने हाथ को मसला सौंग अच्छा है ना गाजान ने मजीद कहा जी लब कपकपाई थी ये काना मुझे ऐसे लग रहा है जैसे मेरे लिए गाया गया हो और देख लीजेगा इतना चाहूंगा कि आप पागल हो जाएंगी गाजान के अलफाज ने मुंतहा के दिल को अलग ताल पर धरकाया यक्तम गाजान ने मुंतहा का हाथ थाम कर गेर पर रखा मुंतहा की हरत यकीनी थी जानती है मुंतहा दो दिन मैं ही मेरी महबत इश्क की हुदो को झूती हुई लग रही है दिल करता है बस आपके सामने बिठाओ और देखता रहूं ना वक्त कुजरे ना नज़र जुके हर हद पार कर जाओं मुहबत की इंतिहा कर दू कि आपका दामन तंग पढ़ने लगे मुंतहा की आँके नम होई एक साल पहले ऐसे ही अलफाज मुंतहा ने जाली सुतमगर कठोश शक्स के लिए कहे थे बेसाकतर इसने अपने ख्याल को जटका ना जाने मुंतहा को ऐसा लगा कि जैसे वो अमानत में ख्यानत कर रही है मुंतहा ने अपना हाथ चुडाना चाहा लेकिन गाजान का मुंतहा के हाथ के उपर हाथ था ये हाथ अब मेरी हाथ से नहीं निकल सकता उसे गाजान सिद्धिकी ने थामा है चाहें भी तो नहीं चुडा सकती यगदम अगला सौंग शुरू हुआ हाथ थाम ले पिया करते है वादा अब से तो आर्जू तू ही इरादा बीवी सौंग जू माईनी बात पर अधुरी तर बात से ये तो मुन्तहा इसका इशारा समच चुकी थी अन करीब वादा भी करेंगी काजान का लहजर यकीनी था आज का सफर मुन्तहा को अनोखी रमस से आगाह कर रहा था जितना वो बचना चाह रही थी गाजान की नजदेकियां बढ़ती जा रही थी गाजान को दीवानगी मुन्तहा को दहला रही थी दिल चाह रहा था कि गाजान का हाँ जटक कर अपना हाथ निकालने लेकिन शायद हिम्मत नहीं थी कि वो यह कर पाती ना जाने ये डर था ये भर्म मुंताह को इस वक्त कुछ समझ नहीं आ रहा था इस वक्त की कुर्बत में कटता ये सफर मुंताह को बहुत लंबा लग रहा था घर जल्दी आने की दुआ करती इसने हाथ निकालने की धिम्मत तरकी थी शादो जान गई थी कि काज़ान सिद्धी की अपनी दून का पक्का शक्स था कब मिलोगी फोन कान से लगाए वाल ज्रॉप के आगे खड़ा वो जवेरिया से महु कुफतग उठा क्यों क्या हुआ कल दिल नहीं परा जवेरिया का अंदास सूमानी था तुम्हारे कुर्बत से दिल बढ़ जाए नामुम्किन सी बात है हमदान कलहड़ा खुमार आमेस था हाई साली में इजहार रूबरू भी तो किया करो हाथ में कौफी कमक थामे वो घूंट घूंट पीती हमदान से बातों में मगन थी परना चाहूं भी तो नहीं कर सकता क्योंकि तुम फिर अपनी अवकाद भूलने लगती हो बत्तमीज जवेरिया ने नाक चड़ाया वैसे नियू भाबी कैसी है काफी हसीन है मेरा तो दिल आ गया है क्या ख्याले उठा ले जवेरिया के बात पर हमदान का कहका बेसाकता था शट अप अगर भाई को खबर हो गई तब सीधा उपर ही जाओगी इसके बारे में सोचना भी मत वन्ना जान से जाओगी इससे तो मैं बदला खुद लूँगा मेरे भाई के दिल पर हुकूमत करना चाहती है रिलेक्स हमदान चुकर करो तुम्हारे भाई की शादी हो गई वन्ना तुमने तो सोच लिया था के मेरी जान अजाब में डाल कर रहोगे जवेरी ने जज़ड़ी ली थी काश जवेरी तुम मान जाती काश तुम भी खुश होती है और मैं भी लेकिन तुम्हारे सर पर तो मेरी महबबत का भूद सवार था आर यू मैड हंदान जवेरी चीखी थी या आ हम मैड लेकिन सिर्फ अपने भाई के लिए जुनों की हद तक प्यार है मुझे इनसे इनके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ जानती हो दो दिन हो चुके भाई की शायदी को और दो दिन मैं अंगारों पर लोट रहा हूँ जब जब मैं इन दोनों को साथ देखता हूँ दिल करता है उस लड़की का मूझ जला दू कमजकम भाई उस लड़की से दूर हो जाएंगे जिस दिन मेरे सबर का पैमाना लब्रेस हुआ उस दिन उस लड़की का इस दुनिया में आकरी दिन होगा इतनी भयानक मौद दूंगा कि मौद भी उसको देखकर कापेंगी हमदान की शिद्धत पसंदी सुनकर जवरिया दहल गई कुल हमदान डिलैक्स पानी पियो जल्दी से जवरियने उसे पुरसुकून करना चाहा तुम आ जाओ मैं ठीक हो जाओंगा फरमाईश तो फौरान हाजिर थी नो हमदान इंपॉसिबल मैं नहीं आ सकती जानते हो कल बाल बाल बची हूँ वो तो शुकर है अम्मी को कॉल करके हाशे ने कंफरम नहीं किया वरना मैं पकड़ी जाती पहले कभी पकड़ी गई हो हमदान ने इसकी फिकर हवा में उड़ाई पहले मैं हत्यात करती थी लेकिन कल रात मुझसे बेहत्याती हो गई जाविरी ने फौरान जवाब दिया प्लीस हमदान जित मत करना जानते होना मैं तुम्हारी जित के सामने हाँ जाती हूँ दिल जित कर रहा है और दिल तो तुम्हारा है अब बहलाओ उसे फुल्जी सी बात सुनकर जविरीया के माते पर फिकर नुमाया हुई वीकेंड पर मिलेंगे जविरीया ने टालना चाहा हाई ये वीकेंड ना जाने कब आए ऐसा करता हूँ मैं वहाँ आजाता हूँ बालों में हाथ फिरकस ने जविरीया को सरगोशी आना अंदाज में कहा नो नेवर हमदान सोचना भी मत अगर तुमने ऐसा किया तो मैं कॉल कट कर डूंगी जविरीया की धंकी सुनकर हमदान का कहका गुंजा नहीं आ रहा फिकर मत करो बस कोशिश करना तुम जल्दी मिलने आ जाओ वरना अपने हमदान को तुम जानती हो वो कैसा शक्स है अपनी बातों में उल्चे वो दोनों सारी दुनिया भूल चुके थे आगाजान के सेने से लगी वो आँखे बंद किये गहरे सांस लेती अपनी दो दिन की जुदाई का मदावा कर रही थी लाग पत्थर दिल बनती रेकिन आगाजान से इसकी महबत बेख्तियारी थी कैसी है मेरी बच्ची दीमे से सर हिला कर इसने आगाजान को जवाब दिया अबी जान ने भी उसे गले लगाया लकिन इसे मुद्चा का चहरा सपार्ट ही रहा इसे मिलते टाइम दीमी मसकान सजाय का आजान की नज़रे भी मुद्चा पर ही थी अगाजान ने आगे बढ़ कर गाजान को भी गले लगाया कुशर सलोबी से वो सब से मिलता मुद्चा को चौंका गया काजान का अंदाज उसे हैरान कर रहा था सबसे मिलती हो काजान को नजरंदास किए अपने कमरे के जानी बड़ी थी मारिया उसे अब तक नजर नहीं आई जूबिया वेगम से पूचने कि इसमें हिम्मत नहीं थी आगाजान भी काजान से बातों में मसरूफ है आफाग भी खुश्पवारी के संग लाउंज में मौजूद था लेकिन बेईरादी नजर इदर उधर भी घूमती रही दिल को अब भी ये उमीद थी कि वो दुश्मने जाँ अभी चाय का मक्ट हाथ में थाम कर आएगी लेकिन चायद इसने गठोर बनने का फैसला ले लिया था कमरे में आकर इसने डुपटा एक जानिब रखा अपने कमरे को देखती वो अपनी बरसों की ठकन उतारना चाह रही थी दो दिन बाद अपने कमरे में आकर वो जैसे पूर सुकून हुई लेकिन एक कैफियत ये भी थी के ये कमरा अब उसका नहीं रहा नजाने क्यों मुंताह को कमरा पराय लग रहा था आईने के सामने खड़े होकर इसने लिपिस्टिक होंटों से रगड़ी जुमकियों की जानी रहद बढ़ाए था कि काजान की आवास काहां में गूझी काजान की मुंझे लबजों की चाशनी दिमाग में गुली मुंताह का हाद येखलक थमा दिल शायद काजान की हुकम बिरादरी चाह रहा था दर्वाजे पर होती दस्तक ने उसे ख्यालों की दुनिया से बाहर निकाला आ जाओ अंदर आने की अजाज़त देती पैट की जानी बढ़ी तौका के बरक्स मारिया कमरे में दाखिल हुई मुन्तहा का दिल चाहा आगे बढ़कर उसे गले लगा ली और सारे गम कहे डाली लेकिन जिजक आड़े आई थी कैसी हो मुन्तहा आगे बढ़कर वो मुन्तहा के गले लगी मारिया ने बे तकलुफी की दिवार हमवार की मुन्ता की आंखों के गोशे बेर साफ़ता भी गAY मारिया मुझसी सिस्की के संग इसका नाम निकला अगेर अफस ने मस्भूत की क्या हुआ मुन्ता? सब ठीक है मारिया मैं हार गई मैं हार गई मारिया दिलकुछ जैसे शाहरे की जरुरत थी और वो सारा हरा मंतहा को मारिया की सुरत मिल चुका था मारिया सब कस्मे वादे तूट रहे है रंगों से किया वादा तूट गया मारिया हार गई मैं इस शक्स ने मेरे वादे कस्मे सब तोड दिये रंग दिया मुझे इनी रंगों में जिन से मैं किनारा कट चुकी थी रोती को लाती वो तमाम अफसाना मारिया को सुनाती चली गई मारिया को ये गोना सुकून का सांस नसीब हुआ यानि इसकी दुआएं को बूलियत का दर्जा पा गई थी मतόẖ़ की जिन्दगी में रंग लौट आए थे खुश्योंने दस तक दे ही दी थी मतόẗ़ एक दम मारिया की गिरफट भी मनताह की गिरफट तंग हुई मतभा इधर आओ इधर बेठो मारिया सारा दे कर मुंतहा को बैट के जानी बलाई और उसे वहां विठाया ऐसे नहीं कहते मुंतहा तुम हारी नहीं जीती हो तुम जीत गई हो मुंतहा तुम्हारी कस्में वादें तोड़ने वाला कोई और नहीं तुम्हारा महरम है मुन्तहा में बता नहीं सकती मैं कितना खुश हूँ मुझे लगता है मेरी दुआएं रंग ले आई है दोबारा तेजी से उसके गले लगे मारिया ने मुन्तहा को हिरान किया फाइनली कोई ऐसा तुम्हारी जिन्दगी में आये जिसे तुम्हारी कद्र है जिसने तुम्हें बदल दिया तुम्हारी एसासाद बदल दिये जानती हो कासान भाई से मैं एक मरतबा मिली हूँ लेकिन उनकी आँखों में जो मैंने सब के लिए इज़त मान रुदबा देखा है वो शायद कोई और शक्स कभी नहीं दे पाता और सबसे बड़ी खुशी चानती हो क्या है मारिया ने उसके जानिब देखा मुझे यकिन नहीं आ रहा मेरी मुंतहा मेरी दोस्त ने मुझसे कुछ शेयर किया है तुर एक साल बाद तुमने मुझसे अपने ख्यालाद शेयर किये अल्लह का लाख लाख शुकर है मेरी दोस्त मुझे वापस मिल गई मारिया की बात सुनकर मुंतहा को शर्मिनदगी ने गेरा जाने अन जाने में वो अपनी तरतकालिफ मारिया को कह चुकी थी एक साल पहले जो मुंतहा खो गई थी मारिया ने आज उस मुंताह को पा लिया था मैं ऐसा ऐसा मुंताह की जबान मज़िद बोलने से इंकारी हुई कुछ मत बोलो मैं समच चुकी हूँ और तुम शर्मिन्दा मत हो नूरी की वज़े तो मैं भी बनी थी लेकिन इन बातों को छोड़ो मुंताह बस एक बार मुझे माप कर दो मुंताह की नजरे बेसाकता हो थी और सवाली अंदास में इसने मारिया की जानी देखा तुम क्यों माहाद भी मांग रही हो क्योंके मैं उस खुदगर्ज भाई की बहन हूँ जिसने तुम्हे तकालिफ की अताह गहराईों तक पहुँचाया हाथ थामे मारिया ने मुंताह को कहा आसुबे साकता गाल पर बिखरे मारिया प्लीज उस शक्स का नाम भी मत लो चहरा एकदम सपाट हुआ तुम मेरी भावी हो बस यही हवाला मिले लिए काफी है खुदा का वास्ता आइंदा माफिक का लग्स भी अपने मुंपर मत लाना एकदम मुंताह मारिया की गले लगी थी अच्छा तुम फिरेश हो जाओ मैं खाना खाने का अंतिजाम देख लू आज रात हम दोनों मिलकर खुब बाते करेंगे गाल पर हाथ रखकर मीठे लग्जे में कहती वो बाहर कर जानी बढ़ी मुंताह को अपना दिल कुछ हलका फुरका महसूस हुआ लेकिन दिल के कुफल चूं के तू अपनी जगे मौजूद थे मारिया वो कबाब पास करना आफाक के नज़र सामने मौजूद मारिया पर ही थी सुर्क फ्रॉक के साथ चुडी दार पार्जामा पहने हाथों में पहनी चुड़ियां लब पर सज्जी सुर्क मत्धम लिपिस्टिक आफाक के दिल पर वार कर रही थी मारिया ने सपाट अंदाज से कबाब आफाक की जानी बढ़ाएं प्लेट पकरते वे इसमें अपनी उंगलिया मारिया की हाथ पर रखी थी मारिया ने प्लेट दे कर फौरान हाथ खीचा और दुसरी जानी आए काजान ये ट्राइ करो मुन्तहा की फिवरेट है कबाब आफाकocy ने गाजान की जानी बढ़ाएं मुन्तहा गाजान की पलेट में रखो कबाब जूबिया वेगम ने मुन्तहा की ला तालुकी को देखकर उसे मतवज़ किया फौकस से कबाब उठाकर इसने गाजान की पलेट में रखी बीवी ओर रिटिंग हो जाएगी गाजान ने धीमे से सरवोशी आना अंदाज में कहा बर्खुर्दार आज कल क्या मसरूफिया थे अगाजान ने गाजान को अपनी जाने मुटवजी किया अंकल बस आफिस के मामला थे इन्हीं में मसरूफिया थे आप हमें आगाजान कहेंगे तो हमें अच्छा लगेंगा आगाजान की फर्माईश पर गाजान ने बेसाफ़ता मस्कुराया था जी आगाजान गाजान ने उनकी खुआश का इतराम किया था आज रात तो हमारी बेटी यही रहेगी ना हम चाह रहे थे कि आप भी यहां रुकते अगाजान ने मजीद बात बढ़ाई मैं आपकी बात जरूर मानता अगाजान लेकिन कुछ आफिस के मामलात और कुछ मौमगर में अकेली होती है तो रुकने का जवास बाकी नहीं रहता इन्शालला नेक्स्ट कोशिश होगी अभी के लिए माजूरत गाजान का नर्मी से इंकार मौमगर मौमगर को परसुकून कर गया इस वक्त वो गाजान से दूरी ही चाह रही थी एक बात मौमगर ने भी नोट की थी मारिया को आफाग की नजरे खुद पर काफी देर से महसूस हो रही थी लेकिन ओब बज़ित थी कि आफाग की जानी देखेगी भी नहीं आफाग का बार बार पुकारना मारिया को जिन्डलाट में मुब्तिला कर रहा था खाने से फारिक होकर चाय का दोर चला था चाय पिकर इसने इजाज़त चाही थी कि अगाजान ने मुंता को नया हुकम दिया मुंता के जहरे पर अगाजान का हुकम सुनकर सर्द महरी तारी हुई थी मुंता, गाजान को घर तो दिखाओ, अभी आपके साथ साथ गाजान का भी घर है जाएए गाजान, मुंता का एच छोटा सा घर देख कर आईए फिर हम आपको जाने की अजाज़त देंगे जरूर आगाजान गाजान ने फौरां हामी भरी, गोयाओ भी मुंताह को अलविदा कहना चाह रहा था आईए, उंगलियों को मसलती हो गाजान के लिए उपर के जानिब बढ़ी थी आगाजान इजाज़त देजिए, गाजान इजाज़त चाही थी जाएए बेटा तीमी मुस्कुराहाट्स के संग, गाजान उपर के जानिब बढ़ा था सारा घर दिखा कर वो गाजान को अपरेर गूम के जानिब ले आई अंदर आकर वो बेसाकता अड्रेसर के जानिब आई नाइस रूम, गाजान ने धीमे से कहा दर्वाजा धीरे से बन किया वो मुंताह की जाने बाया जो ज्रेसर के सामने रुक किये खड़ी थी पीछे से बाहों के हिसार में कैट करके इसने मुंताह का सांस हलक में अटकाया जानती है बीवी दिल तो नहीं कर रहा आपको छोड़ कर जाओं पर हाई ये मजबूरी कांदे पर ठोड़ी टिका कर इसने गरत मजबूत की मुंताह का दिल उचल कर कोया हलक में आया गाजान की कुर्बत में वो बेबस ही हुई ना जाने आज की रात कैसे कटे की चले आए अपने घर चलते हैं नहीं बेसाकता मुंताह की मुंसे निकला गाजान का कह कहा बेसाकता था मेरी गर्बत से दूर भागना चाहती है गाजान ने सरगोशियाना अंधाज में कहा खेर, हाथ दिखाएं गाजान ने अलग फरमाईश की मुंताह ने या खुता हाथ सामने किया हाथ को थाम कर इसमें मुंताह की हतेली पर अंगली फेरी बीवी देखे मेरी महंदी का रंग अब भी फिका नहीं हुआ और सबसे अच्छी इलर्जी भी नहीं हुई महबत यकीनी हो तो उलजन भी सुलच जाती है महबत से अगर कोई चीज की जाए तो वो कभी नुकसान का बास नहीं बनती मुंता को इसकी याददाश्ट से हैरत हुई जी बेसाफता मूझ से निकला बीवी क्या आपको बोलना नहीं आता काज़ान के सवाल पर उसे हैरत हुई क्या मतलब मतलब दो दिन से मैंने आपके मुझ से फक्त चनलब सुने है क्या आपको बोलना पसंद नहीं है मुंता इसकी दुरुस्त अंदास पर सटपटाई थी नहीं ऐसा नहीं है आपको गलत फहिमी हुई है ऐसा कुछ भी नहीं है रिलेक्स बीवी मुंता को एकदम अपनी उंगली में कुछ सरकता हुआ महसूस हुआ उसमें आँखी खोलकर हाथ की जानिब देखा जहाँ खूबसूरत सी रेड डाइमंड की रिंग जगमगा रही थी मुंता ने एक नजर देखकर रुप बदला भीवी खामुशिया महब्बत की तबाही है महब्बत के कहकर बाव से सुकून है और मैं आपके मुंसे मुद्धर बहे महब्बत के कहकर सुनने का तमनाई हूँ ना के खामुशिया तबाही ले आए गाजान के अलफास मुंताह के दिल पर वार कर गए थे दिल तो चाहा के चीक चीक कर बताए के कहके से अच्छी खामुशिया हैं कहके सरसर तबाही है यही कहके इसकी तबाही का बाज बने थे यही महबत और दिवानगी थी जोसे मौत के करीब तर कर गई थी मुहबत को सरे याम बताने वाली सरे याम ही जलील उस गुस्वा हुई थी बीवी क्या हुआ कहा खो गई बाजों से थाम कर इसने मुन्तहा को रुबरु किया और हाथ को दोबारा थाम कर इसने अंगोटी पर लब रखे मैं ये नहीं पूछूँगा कि ये रंग कैसी है और आपको पसंद आई या नहीं क्योंकि मैं आपको अपनी पसंद में ढालना चाहता हूँ अपने रंग में रंग देना चाहता हूँ खुदगर्ज कहले या जिद्धी मगर काजान सिद्धी की सारी खुआशात महबत दीवान की वफाएं आप से ही जुड़ी है और ताउमर जुड़ी रहेगी मुन्तहा यक टिक उसका चेहरा देखी गई दिमाग ने चाहा के काजान सिद्धी की महबत पर एमान ले आएं लेकिन दिल के कुफल ने दिमाग का मुबन किया था मुन्तहा की खामुशी को इसने शर्म संजा चलता हूँ अगर यहां मजद रुका तो कोई खता हो जाएगी काजान की आँखों के रविश दिये मुन्तहा की पलके लरज उठी थी कल इसी वक्त लेने आउँगा याद रखीगा इसी वक्त आउँगा सैया लिबास के हाले में सैया चुडिया पहने मेरा इंतजार कीजिए का अपनी फरमाईश इसके गोश गुसार करकर काल प्यार से सहलाए वो कमरे से निकलता चला गया काजान की जाती हो गिरने के से अंदास पर बैठी थी कदमों ने मजीद खड़े रहने से इंकार कर दिया खौाइश का हुकम सर पर तारी हुआ यक टक सामने देखती हो बेबसी की इंतहा पर पहुंची रही मेसिज टॉन ने मुंताह की तवज़े खीती थी मारिया भी एकदम खामोश हुई किस का मैसिज है देख लू कहीं गाजान भाई का ना हो मुंताह ने खाली नज़रों से मारिया के जाने देखा देखो मुंताह गाजान भाई कहीं मैसिज होगा मारिया के असरार पर मुबेंट ठाम कर इसने स्क्रीन उपन की थी सामने का आजान कहीं मैसिज था वो शायद कोई गजल थी सेया आसमा के साएं में खड़े हम राद गुजरने का इंतिजार करते हैं ए राद तू गुजर जा दिन के उजाले की हम तुझ से फर्याद करते हैं लौट आ मेरे हमदम हम तेरा इंतिजार करते हैं ये राद बिन तेरे सदियों बराबर लगती है ऐ सनाम इस राद को कहे बुजर जा हम तेरा इंतिजार करते है वसल की ये शब हमें तडपा रही है दूआ कर ऐ हमदम ये सयाराद दोबारा ना आए हम तुझे सदा अपने पास रखने की दूआ करते है मुन्तहा ने मेसेज चीन के बिना कोई जवाब दिये मुबैल वापस रखा था मारिया को न जाने मुन्तहा का जवाब ना देना अजीब लगा मुन्तहा रपलाई तो करो मारिया ने इसरार किया हाँ दे दूँगी मुन्तहा ने गोया टालना चाहा मारिया इसके अजर को समच चुकी थी गोया वो जवाब देना नहीं चाह रही थी मुन्तहा मारिया ने पुकर हम रपलाई दे दो मुंता काजान भाई इंतिजार कर रहे होंगे मारिया का सरार मजीद बढ़ा मारिया प्लीज ये मेरा और काजान का मामला है और मेरी मर्जी के मैं रिपलाई करू या ना करू तुम मुझे हुकम मत चलाओ मुझ पर मुंता तुर्क हुई मुंतहा क्या अपनी मारिया की बाद भी नहीं मालोगी मुंतहा ला जवाब हुई देखो मैं ये नहीं चाहती कि तुम पर जबरदस्ती मसल्ट की जाए ये तुम्हारी जिन्दगी है हाँ चांती हूँ महबत में दोके के बाद जल्द एतिबार कर आना मुश्किल होता है ना मुम्किन बिल्कुल नहीं है लेकिन एक बार काजान भाई की महबत पर एमान ला कर तो देखो शायद आल्ला पाक ने तुम्हारे लिए कुछ अच्छा फैसला किया हो मारिया ने उमीद भरी नजरे मुंतहा पर डाली मारिया मैं कुछ सुनना नहीं चाहती मैं नहीं लाना चाहती उस शक्स की महबत पर एमान मैं नहीं बनना चाहती किसी बिवादे के साथ मैं सब कुछ छोड़ देना चाहती हूँ डरती हूँ मारिया अतिबार करने से डरती हूँ किसी की वफाओं से जानती हो, क्यूँ? क्योंके मुझे यकीन है जिस दिन उस शक्स को मेरी सचाई पता चली वो भी मुझे छोड़ देगा दुतकार देगा मुझे क्योंके मैं एक गुर्द बढ़ती हूई औरत हो नफरत करेगा मेरे इस वजूद से जो कभी किसी की दस्तरस में रहा था मर्द खुदगर्स है मारिया उसे बस खास की तमन्ना होती है आम चीज़ों कभी पसंद नहीं करता और अगर कर भी ले तो इस आम चीज़ की कोई वकत नहीं होती एक मरतबा जो इश्क मुझे बदवा के रूप में मिल जाए अब वही इश्क मुझे दवा की सुरत में भी कभूल नहीं है इसलिए अच्छा है ना कि मैं उसकी उमीदों पर पुरा ना उतरू उसकी महबत पर इमान ना लाओं कि ठक हार कर वो मुझे छोड़ दे और जब वो छोड़े तो मुझे कोई तकलीफ दर्द अजियत महसूस नहों दर्द की अता गहराईयों में डुबी और मारिया की आँखों में आसु लाने का मौचिब बनी थी मुंतहा तुमने नाउमीदी पाल ली है मैं मज़िद कुछ नहीं कहूंगी लेकिन मेरी एक बात याद रखना इस चक्स की महबत पर यकीन करके तुम दुनिया में ही जन्नत पालोगी और मेरी दुआओं की सचाईए पर मुझे हद दर्ज़ यकीन है और ये यकीन इंशालला तुम भी करोगी चलती हूँ सुबा मुलाकात होगी मुंतहा की सोचों के दर्वा करती वो कमरे से निकलती चली गए एक दम मुंतहा का दिल चाहा कि वो ये गजल पढ़ी मुबाइल उठा कर इसने दोबारा स्क्रिन डोशन की गजल पढ़कर बेख्तियार इसने स्माइल वाला इमोजो भीज़ा था चनपल की बेख्तियारी ने मुंतहा को चौकाया जाने अन जाने में वो गल्ती कर चुकी थी मुबाइल इसने फॉरण साइट पर रखा और बैट पर लेट कर आके आखे मून ली दूसरी जानिब काजा ने मेंसेज टोन देखकर फोरन मुबाइल उठाया और मुंतहा का मेंसेज देखकर रहरान हुआ और मस्कुराहट ने वज़िहा टहरे का आहता किया था लव यू बीवी दिली दिल में मुंतहा को पुकालता मांके मून गया मेंसेज के जरी और चन कीमती लफ़ बहटा कर वो इनकी वकत नहीं खोना चाता था अनोके शक्स की महबद भी शायद अनोकी थी इज़ार का सुकुनों से हमेशा रूबरू देना पसंद था मारिया रुको प्लीज मेरी बात सुनो अपने पोर्शन में जाती मारिया को इसने हाथ पकड़ कर रुका था क्या हुआ है क्या चाहिए आपको मारिया का लजजा आम था मारिया प्लीज सजा दे लो मार लो मुझे लेकिन मुझसे बात करो आफाक का उदासे से भरबोट जहरा मारिया को शर्मिंदा कर रहा था लेकिन आज की ये पत्थर दिली कल के सुकून का बास थी आप ऐसा क्यों कह रहे है कुछ हुआ है मैं अम्मी की तरफ कुछ दिन रहने आई हूँ कुछ दिन बाद इसी कमरे में मारिया के जवाब पर आफाक नहरत से मारिया की जानी देखा जिसे इसकी बात समझने की कोशिश कर रहा हूँ मारिया के चहरे पर इस वक कोई तास्षर मौजूद नहीं था मारिया रियली सौरी देखो ऐसा रवया मत रिक्तियार करो आफाक में ठहरा दोनों हातों में थामा कैसा रवया आफाक मैं तो ठीक हूँ मुझे क्या हुआ है और गौट सेख मारिया मुझे बेगानगी के अजियत मत दो आफाक बेबस हुआ बेगानगी की बात आपके मुझे अच्छी नहीं लगती दोनों हात इसके अपने से चेहरे से हटाए और बिना कुछ सुने मुड़ी लेकिन आफाक ने दो बारा बाजू पकर कर उसे अपने रूबरू किया मारिया सिर्फ एक मरतबा मेरी बात सुन लो फिर जो चाहे सजा देना मुझे मनजूर होगा आफाक में कौन होती हूँ आपको सजा देने वाली मेरी इतनी हैसियत ही नहीं है कि मैं आपको सजा दू सजा देना तो दूर की बात कह भी कुछ सको माफ कीजी मुझे कुछ दिन बात लोट आउंगी फिर जी भर कर जलील कर लीजे का अभी ये मेरा ठकन जदा वजूद कुछ सुनने की कैफियत में नहीं है कुछ दिन तक पुराने जखम भर जाएंगी फिर नए जखम लेने आपके पास आउंगी लहजे की सर्द मुहरी ने आफाक का सर जुकाया मारिया आफाक के लफजों ने गोया आफाक का साथ छोड़ा था कुछ मत कहें आफाक क्योंकि आपके पास फिलहाल कुछ भी कहने के लिए नहीं है क्योंकि अभी आपके पास कोई खास वज़े नहीं है इसलिए पहले कोई वज़े तलाश करे फिर अपने अलफास का जहर दोबारा मुझ पर उंडेल दीजेगा आफाक की गिरफ्त हाथ पर नर्म हुई थी हाथ छुडा कर वो मुड़ी थी आँखों में एकदर नमी तेरी बिना कुछ बोले वहाँ से निकलती चली गई आफाक महज इस पुष्ट को घूरता रह गया रोकने का कोई जवाज इसके पास मौजूद ही नहीं था मुंतहा गाजान भाई आए हैं कमरे में दाखिल होते ही मारिया का पयाम सुनकर वो अपनी जगे से उचली थी बेसाकता घड़ी की जानित नजर कई जो दिन के तीन बचा रही थी गाजान का कहा सच साबित हुआ अपनी दुन का पका शक्स वो ठीक तीन बज़े यहां मौजूद था सया शल्वार सूट में लिप्टी उल्चे बिक्रे हुलिये में किताब पढ़ने में मकन थी लेकिन यक्तम सारी मसरूफया तरक हुई थी बालों के आवारा लटे गालों को चुमती शरारत पन पर आमदा थी एक जानिब की लटको इसने बेसाक्ता कान के पिछोड़ सा बेसाक्ता गाजान की कलकी की गई फर्मायश कान में गुंजी थी तो तुम चलो मैं आती हूँ बस बैग ले लू मुंताह ने उसे वहां से भेजना चाहा वाट के तुम ऐसे जाओंगी मारिया की चीख नुमाया थी कैसे जाहरे टांगों से ही चल कर जाओंगी बैट सुतर कर वो वार्डरॉप के जानी वह अपना बैक लेनी बड़ी थी तुम पागल हो मारिया दो बार अपनी जगे वापस आई और जोर से चीखी थी क्या मतलब है क्यों चिलना रही हो अब मुझे यकीन हो गया है तुम सच में पागल हो मारिया तेजी से इसकी तरफ आई और कंदों से थाम कर उसे ड्रेसर के सामने लाई यहां बैठो और अपना चेहरा देखो तुम कहीं से भी नौ बेहाता अदुला नहीं लग रही क्या साबित करना चाह रही हो तुम कि तुम खुश नहीं हो तो किसने कहा कि मैं खुश हूँ मुंतहा का अंदास तुल्खता मुंतहा शट अप क्या चाहती हो तुम क्या मेरी रात में की गई किसी बात का कोई असर नहीं हुआ तुम दुनिया वालों को दिखाना चाहती हो क तुम पर जुर्न किया गया है फुपु को ये बताना चाहती हो कि तुम उस कठोज शक्ती आद में अब भी खुद को रोक लगाए बैठी हूँ मुंताह के आने का सुनकर तुबा वेगम कल ही आ चुकी थी और कल से हजारों सवाल करके मुंताह का अच्छे से जिज़ भी कर चुकी थी मारिया प्लीज मैं कुछ नहीं सुनना चाहती तुम उन बातों को छोड़ो मुंताह का अंदास अपाट था तो तुम भी छोड़ दो तुम भी भूल जाओ भूल जाओ कि अल्ला ने एक अच्छा है शक्स तुम्हारी किसमत से जोड़ दिया है जो तुम्हारी सया और वीरान दुनिया को रंगों में बदल चुका है अब तुम मजीद कुछ नहीं बोलोगी तुम्हें मेरी कसम मारिया ने एकदम उसे बेबस किया शट अप मारिया उट्टी बाते मत करो मैं तुम्हारी कसम को नहीं मानती मुंतहा ने फौरण उसे टोका जो मर्जिय करो लेकिन अब बस मेरी जिद चलेगी सिफ और सिफ मेरी मानोगी प्लीज आज मेरी बात मान लो मारिया का इलते जाई लहटा सुनकर वो खामोश हुई प्लीज मुंतहा मान जाओ प्लीज मुंतहा ने महस हां मेसा रिलाया तुम बस पांच मिलिट रोको मैं आती हूँ फौरण से पहले बाहर निकली और अगले चन सिकर में मेकप का छोटा सा बैक और बलैक चुड़िया लेकर वापस आई बिना उसे मज़ीद महला दिये इसने मुंतहा के मुंपर हलके फलके मेकप की बहार खिलाई थी कानों में भारी बड़ी बड़ी जुमकी नुमा बालिया पहना कर इसने मुंतहा के बालों को खोल कर उन्हें कमर पर आपशार की तरह फैलाया डुपटे को एक साइट पर सेट करके से मुंतहा की खाली बाजूओ की जानिब देखा मुंतहा ये लो सहज उडिया इसने मुंतहा की जानिब बढ़ाई नहीं मारिया मज़िद नहीं अब मैं और नहीं बात मानूँगी चुडिया देकर इससे अजियत भरे लहमे ये दोबारा याद आए वो दो टोक अंदाज में कहती हैंडवेग उठा कर कमरे से निकलती चले गई मारिया से पुकारती रहके लेकिन मुत्वा सुल्तान के कानों पर जू भी नहीं रेंगी थी सहच सहच कर सीड़िया उतरती इसने सामने देखा जहां गाजान सिद्धी की अपनी शानदार परसनलिटी के साथ मौडूद था सयाश अलवार सूट पहने पाओं में खेड़ी नुमा सेंडल पहने वो नकसक सत आगाजान से बातों में मगन था मंतहा को वो आज कुछ अलग लगा अस्सलाम लेकुम लाउंच में दाखिल होकर इसने सलाम किया गाजान बेसाकता अपनी जिगे से खड़ा हुआ मंतहा की जानी देखते ही नजर ने गोया हटने से इंकार किया इसकी खौश का इतराम करके कोया इसने गाजाण को मान बक्षा था आओ बच्छा अगजान ने आगे बढ़ कर हुंतहा के कन्दे पर हाथ रखा था गाजान ने फॉरन नजर का रुख बदला अगजान अब जाना है मंतहान ने धिरे से कहा गाजान आफाक ने पुकारा गाजान ये स्विजर्लेंड के टिकिट है मेरी तरब से आप दोनों के लिए एक छोटा सा गिफ्ट आफाक ने एक इनवलब गाजान की जानी बढ़ाया मुंता करम यगदम फिका पढ़ा जिस चीज से वो सबसे जादा डर रही थी फटी आँखों से देख रही थी आफाक ने बाला ही बाला तमाम तर प्लैन तर्टीब दे दिया था और इन्हें खबर भी ना हो पाई थी एकदम इनका दिल चाहा के आगे बढ़कर वो इनवलब आफाक से चीन ले और इसके टुकडे टुकडे कर दे आफाक प्लीस ये मैं नहीं ले सकता प्लीस आप मुझे फोर्स मत कीजिए का मुंता आप मेरी जिम्मेदारी है और मेरी खुआश है कि मैं अपने बल बोते पर मुंता को ले जाओ इन्फेक्ट मैंने भी स्विजर लेंड की टिकेट बुक करवाली है कंदे पर हाथ रखे इसने टिकेट्स वापस आफाक की जानी बढ़ाई बलकि मैं तो कहता हूँ कि आप और मारिया भी हमारे साथ चले गाजान ने मताना से टिकेट्स प्लेने से इनकार किया आफाक के जहरे पर भी मुस्कुराहट नमुदार हुई क्या हसीन इत्तिफाक है गाजान क्या आपने भी स्विजर लेंड की टिकेट्स बुक करवाई लेकिन मेरी खवाईश कहले यलते जा ये आपके लिए मैं कली बुक करवा चुका था आफाक अब भी इसरारी था ऐसा करते हैं सब मिल कर चलते हैं क्यों भाबी आप क्या कहती है गाजान ने मारिया को पुकार कर उसे बुकलाया था आफाक की दिल की कोया कली खेली थी इस बहाने मारिया के करीब आने का मौका भी मिल सकता था वाई नौट गाजान सब मिल कर चलते हैं बशर्ट के आप अपनी टिकेट्स कैंसल करवाएंगे इससे पहले मारिया कुछ कहती आफाक फॉरण बोला मारिया के ज़रे पर खिफ़त से लाल हुआ था आफाक से इतनी दीदादी लेडी की मारिया को उमीद नहीं थी ओके मैं कैंसल करवा दूंगा अब इजाज़त देजे विलाकिरों मान गया अलविदाय कलमात अदा करके वो और मुंताह बाहर की जानीब बढ़े थे रेस्टोरंट के आगे गारी रोकर इसनी मुंताह की जानीब देखा जो अपनी सोचों में ही उल्जे हुई थी बीवी कहां खो गई सारे रास्ते वो बस एक बात सोचती आई थी कि हनीबून के लिए वो कैसे मना करें लेकिन कोई सिरा हाथ ही नहीं आ रहा था गाजान के पकारने पर होश की दुनिया में लोटी और सामने रेस्टोरंट देखकर वो चौंकी हम यहां क्यों आए हैं इसके मासुमाना सवाल पर गाजान ने बेसाकता मस्कुराया रेस्टोरंट के ओनर ने हमारी शादी की खुशी में पार्टी रखिये इसलिए आये है पर क्यों मुंताब उखलाई थी गाजान का कहका बेसाकता था बीवी रिलेक्स ओवियसली हम खाना खाने आये हैं बीवी आपने भी लंच नहीं किया था और अगाजान को मैं पहले ही मना कर चुका था क्योंकि मुझे आज आपके साथ लंच करना था इसलिए अब नो मोर कोश्चन और आईए मेरे साथ गाड़ी से तरकर दूसरी जानिब से दर्माजा खोल कर इसलिए मुझे के हाथ को धामा और अंदर की जानिब बढ़ा ये एक आला पैमाने का खुबसरत रेस्टूरंट था अंदर आते ही वेटर ने उसे एक टेबल की जानिब इशारा किया जो पहले ये बुक करवा चुका था चेयर आगे करके इसने मुझे को बैटने कर शारा किया अब खुद दूसरी जानिब आकर बैठा था मुझे की तहरे को यक्टिक देखता वो मुझे को कन्फ्यूस कर रहा था इर्दगेट लोगों की तादाद ना होने के बराबर थी खाना ओर्डर करके वो मुझे की जानी मतवज्य हुआ जानती है बीवी मेरी खुआश का इतराम करके आपने मुझे बता दिया कि मेरे दिल में आपकी क्या हैसियत है इसके सरापे को देखते हुए काजान ने धीमे अंदाज में कहा मुझे की उठी नजर पल भर में जुकी लिकिन आपने एक पाथ को रद किया टेबल पर रखा मुझे का हाथ इसने थामा था एक दम मुझे हाथ कीचा इसकी जल्द बाजी पर गाजान बैसाफता मस्कुराया गाजान हाथ छोड़े तूटे फुटे लफ़ों से इसने गाजान को पहली मरतबा इसके नाम से पुकारा अपना नाम मुझे की मुझे सुनकर गाजान के जहरे पर खुशकुराद मस्कैफियत नमदार हुई बीवी आपने मेरा नाम दिया आपने मुझे पुकारा एक मरतबा फिर पुकारे गाजान ने फौर एंट फरमाईश सामने लगी कलाई पर गिरफ्ट सक्त की मुझे अखलक कापी थी दूर बैठी दो आखों ने ये मंज़र नहाद तनफुर से देखा उना आखों का दिल तो चाहा कि सामने मुझे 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 को आग लगा दे अपनी हाथ से खाना खिलाते देखकर हाशिर के सबर का पैमाना लब्रेश हुआ मुंतहा का खूबसरो चेहरा उसे इस वक्त करिया अलग रहा था बिना लायबा को इतिला दियो वहां से निकलता चला गया मुंताह सुल्तान अजियत सिर्फ अजियत का बास बन रही हो तुम मेरे लिए क्यों तुम मेरे सामने आती हो क्यों तुम मेरी जिन्दगी से चली नहीं जाती एकदमो चीखा था और एश्ट्रे दिवार पर मारा था स्टडी रूम में पैठा वो दोहरी अजियत में मुब्तला था सिग्रेर सुल्का है और बस मुंताह सुल्तान को सोच रहा था जो इसके दस तरस से दूर जा चुकी थी रात के बारा बढ़ चुके थे लेकिन हाशिर अली हमदानी को कुछ संफिकर नहीं थी सरदर्द हद दर्जे बढ़ रहा था लेकिन शायद हाशिर को ये दर्द भी आज सुकुन दे रहा था मुंताह सुल्तान को पाना भी था और इसको दोबारा तकलिप भी देनी थी तुम्हें मैं सुकुन नहीं लेने दूँगा पहले मेरे भाई को अब इस कासान सित्विके को अपना दिवाना बना लिया तुम लोटोगी मेरे पास तुम ही मैं मजबूर कर दूँगा कि तुम खुद आओगी मेरे पास नजाने हाशिर जल्म की कौन सी मिसाल कायम करना चाह रहा था कंपटी में उटती दर्द की टेसों ने हाशिर की आँखों को भारी किया मजीद जागने की इसमें हिम्मत नहीं थी एकदम चेयर से उटकर वो कमड़े की जानिब बढ़ा सामने ही जवेरिया बैट से टेक लगाए मुबाइल में मगन थी दर्वाजे पर होती आँख जवेरिया ने सामने देखा जहां हाशिर कंपटी को मसलता अंदर दाकिल हो रहा था जवेरिया मुबाइल रखकर फॉरान हाशिर की जानिब आई थी हाशिर क्या हुआ साहरा देकर वो हाशिर को आगे लाई थी हाशिर ने सुक निगाई उठा कर सामने जवेरिया की जानिब देखा जो बलैक नाइट ड्रेस में हाशिर के सामने मौजूद थी हाशिर की नजर भहकी थी जवेरिया के चहरे पर मुंताह का गुमान हुआ यक्टक इसका चहरा देखते इसने अपना हाथ जवेरिया के चहरे की जानी बढ़ाया इसके चहरे पर उंग्डिया फेरते इसने चहरे को पहचाना चाहा लेकिन भारी होती आँखी शाद आच भोश में नहीं थी अमानतदारी शाद इस शक्स के खमीर में मौज़ूदी नहीं थी जवेरिया के चहरे में मुंताह को तलाश करता वो शक्स गुनाह का मौज़ूद बन रहा था हाशिर क्या हुआ सब ठीक है ना आपकी हालत जवेरिया ने इसके उल्चे बिखरे हुलियों की चानिब इशारा किया हाशिर का दिमाग इस वक्सिफ एक लुक्ते पर रुख चुका था उन्तहा सुल्चान को सोचता हो जवेरिया के हक से रुख गरदानी बरत रहा था एकदम हाशिर ने जवेरिया को अपनी बाहों में भीच जवेरिया इस हमले के लिए तयार नहीं थी और बेसाखता इसके वजूद का हिस्सा बनी हाशिर ल्यूमी लीज हाशिर जवेरिया ने कमजोर सी मज़ह मत की लेकिन हाशिर शायद होश भवास को बैठा था नजर बहकी थी और हाशिर पर खुमारी चड़ी थी अपना गुसा अजिया जून सब को जवेरिया के वजूद पर उंडेलता चला गया वाट आप जा रहे पर क्यों और कब नो भाई आप नहीं जाएंगे हमदान ये इंदर चीखा था हमदान ये क्या तरीका है भाई है आपका और आप किस लहज़े में बात कर रहे हैं समरीन बेगम की गुर्की सुनकर हमदान इदलक्त खामुश हुआ यार हम हनीमून पर जा हमदान तुम बच्चो जैसा बिर्व क्यों कर रहे हो क्या तो चोटे बच्चे हो क्या चा रहे हो तुम समरीन बेगम को भी हमदान का रवाय या अजीब घरीब लगा मौम दरसल ये जैलिस हो रहा है कि मैं अपनी वाइफ को हनीमून पर ले जा रहा हूं और ये बैचारा अब तक, अकेला घुम रहा है, गाजान ने मजीद हमदान को तपाया था, मौम इसकी भी शादी कर दे, वन्य तो जल जल कर कोईला हो जाएगा, चलो, ऐसा करते हैं तुम भी हमारे साथ चलो, गाजान ने माहल की तुलखी को कम करना चाहा था, लेकिन हमदान के गुस्सा इस साथवे आसमान पर पहुंचा हुआ था, तेजी से उठकर वो उपर की जानी बढ़ा, गाजान भी इसके जाने पर चौंका था, हमदान स्टाप, लेकिन भी ना सुने उपर जा चुका था, गाजान भी इसके पीछे जाना चाहा लेकिन समरीद बेगम ने इसके कदम रोके गाजान रुखो, चाने दो से, बहुत जिद्धी हो गया है, मॉम पलीज, गाजान ने रोकना चाहा लेकिन समरीद बेगम इस वक्त शदीद गुस्से में थी, गाजान अब आपकी शादी हो चुकी है, इस तरह की जिद अच्छी नहीं लगती, और हर जगे हमदान आपके स जाता हुआ, अच्छा नहीं लगता, बच्चा नहीं रहा वो अब, 26 का हो गया है, में चुर आदमी है, लेकिन इसका लाउबालीपन ही खतम नहीं होता, मॉम जस्ट रिलैक्स, मैं बस उसे अकेला नहीं छोड़ सकता, बाबा के जाने के बाद वो बहुत टची हो गया था, जानती है ना, कितनी मुश्किल से संभाला था, तुम्हारी यहीं बाते, उसे यह सब करने पर मजबूर करती है, क्यों नहीं समझते कि वो अब बच्चा नहीं रहा, गाजान कल को उसकी बेशादी करनी है, अगर ऐसे इसकी खौईशात को तुम पर इन्हसार करने लगेगा मॉम रिलेक्स, जस्ट रिलेक्स, मैं समाल लूँगा उसे, आप टेंशन ना ले, काजान की धीमी मुस्कराहट देखकर, समरीन बेगम ने उसे घुरी से नवाजा, इससे पहले कि काजान मजजित कुछ कहता, उपर से मुंतहा की चीषने की आवाज आई, काजान के चेहरे क मुस्कराहट फिकर में बदली, मौ, मुंतहा और तेजी से उपर की चानिब बढ़ा, एकदम समरीन बेगम भी घबराई थी, चीष दोबारा आई थी, गाजान रुको, मैं भी आती हूँ, समरीन बेगम ने भी इसकी पैरवी की, तुम्हारी वज़े से मेरा भाई मुझ से तूर हो रहा है, तुम क्यों आई हो हमारी लाइफ में, काश तुम मेरे भाई को दोबारा नजहर ही ना आती, कमरे में आते हो धारा, मुंतहा यगदम उशली, स्कूल जी, बाते मुंतहा को उलचा रही थी, माते पर बलनुमाया किये, इसमें हमदान की जानिब देखा, क्य बकवास कर रहे हो, और क्या तरीका है किसी के रूम में आने का, ये मेरा तरीका है, और मैं ऐसे ही आता हूं, मकाबल ने भी तिटाई का मुझारा किया, तुम अपनी हद में रहो हमदान, वनना तुम्हारा वो हाल करूंगी, कि अपने भाई के सामने नज़र उठाने के है, अभी इसी वक्त, कि मैं जान से मार दू, एक दम छोटा सा चाकू, इसने मुझा के मुझा के सामने किया, मुझा की गया जान हलक में अटकी थी, क्या है ये हमदान, हटाओ से, एक दम मुझा के कदम पीछे के जाने बोड़े, इस सा सुर्क चेहरा, औरंगारा होती आँ सब सच जाहर कर रहा है, कि तुम्हारी जान हलक में अटकी हुई है, तमस्खराना कहते वे, इसने अपने कदम आगे बढ़ाए थे, एक दमों पीछे दिवार से टकराई, आज तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता, ना तुम जिन्दा रहोगी, ना मेरे भाई के साथ जा सकोगी, अना ही मेरा भाई मुझसे दूर होगा, पहले ये तुम्हारे खुबसरा चेहरे का नक्षा बिगाड़ूंगा, चन्द कदम के फासले पर रुकर इसने सर्द लहजे में कहा, मुंता को इससे शदीद खौफ महसूस हो रहा था, अपने बचाओ के लिए इसने ए साखता, पीछे हटा, तेजी से संबल कर वो इसके पीछे आया, लेकिन मुंताह कमरे से निकल चुकी थी, हमदान फौरान बाहर निकल कर दीवार के ओड़ में हुआ, मुंताह को रोकना गया, गाजान को शक में डालना था, सामने से आते गाजान को देखकर इसके आंसो गाल पर फिसले, और तेजी से वो इसके सीने से लगी और गिरफ्त इसके गिर्द मजबूत किये, गाजान, वो वो गाजान, रोते फे गोया मुंताह की हिचकी बन चुकी थी, मजीद इससे बोला ही नहीं गया था, क्या हुआ भाबी, अपने पीछे वो हमदान की आवास उनका बुद की, और गिरफ्त मज़ीद तंग की, काजान मुझे बचा ले, लीज मुझे बचा ले, और मुझे माट देखा, बीवी, काजान भी एक तम परेशान हुआ, क्या हुआ, कौन मारेगा, बाजो हिमाल केस ने मुंताह को सहारा दिया, संबदिन बेंगम भी फौरान उप पर की जानी पाई थी, भाबी जी, क्या हुआ, क्या देख लिया आपने, और आप ची क्यो रही है, हम्दान की मासुमियत ने मुंताह का मज़ीद हाई किया, कही कोई कौकरुच तो नहीं देख लिया, हम्दान ने मज़ीद गोहरा अफशानी की थी, हम्दान, खामुश हो जाओ, और डर रहें, और आप और ड्रा रहें, मुंधाँ, आप बताओ, क्या हुआ हैं, सम्रिंग पगमिन हम्धान को चुप करवा कर मुंधा से बुठा, लेकिन शायद मुंधाँ जवाब देने की हलत मीं हैं नहीं थी, गाजान मुंधाँ को कमरे में ले जाओ, गाजान अ किया बीवी क्या हुआ है आप इतना डरी हुई क्यूं है गाजान की फिकर बेसाखता थी वो यक्तम मुंतहा के हवासों ने साथ छोड़ा बोलने से जुबान कासिर थी आँखों से बहते आंसू मुंतहा की डर की वाज़े निशानी थे एकदम गाजान ने बाजू इसके गिर कि वो यकीन भी करेगा या नहीं इसकी बेजा तरफदारी ने मुंतहा को चुप रहने पर मजबूर किया था वो कमरे में कौकरोच आ गया था तो मैं डर गई थी सोच के बड़ा स्वाब दे कर वो खामुश हुई काजान की आंके हरत से पटी वाट कौकरोच आप कौकरोच काजान को कहका बेशाइक्षा कर याखता था मुंतहा जांती इसका रियक्शन ही होगा मुझे कीडूसक डर लगता है मुंतहा ने हातों की जानिब देखतेके वे कहा बीवी मुझे लगा आपने ब्फूत हुद देख लिया होगा लेकिन आपको एक कीडे से डर गई देखा तो मुंताह ने भी भूत ही था दिल तो चाहा कहे दे, हमदान जैसा जानवर ही देखा लेकिन अपनी जुबान पर वो काबू पा चुकी थी गाजान की मुस्कुरहाट अब भी वाज़ थी गाजान की मस्कुरहाट पर मुंतहा के चहरे पर गुस्सा वाज़ हुआ बेसाखता वोटकर वाड्रोब की जाने बढ़ी गाजान ने फौरण अपनी मस्कुरहाट समेटी वो जान चुका था कि मुंतहा गुस्सा कर गई है बी वी यी इसने मुंताह को ताहफूस का एहसास दिलाया था वर्डॉप से कप्ड़े निकालती मुंताह की समाथ ने काजान सिद्धिकी की पुर सकून अलफास सुनकर सुकून महसूस किया था बिना कोई जवाब दिये और उपने कवम में मगन रही हमदान की हरकत ने मुंताह को वक्ती तोर पर काफी हद तक खौफजदा किया था लेकिन हवाज भाल होती ही इसका गुसा बढ़ चुका था गाजान को एक नज़र देखकर इसने रूप बदला ये डर तो अब भी था कि अगर वहां से ना भागती है तो ना जाने हमदान इसके साथ क्या कर देता मुंताह का दिल चाहा कि वह यहां से गायब हो जाए इसने मुझे डराया है है ना अब मेरी बारी है इसे तरपाने की मुंताह इसकी नफसियात पहले दिन ही समच चुकी थी उसे अपने भाई से शदीद मुहबत है और वो शायद मुंताह की इस मुहबत में शराकतदारी को बरदाश नहीं कर पा रहा हमदान सिद्धी की बहुत बड़ी गलती किये मुझे डराकर अब तुम तरपोगे बदला तो मैं तुम से ले कर रहोंगी फिर चाहे इसके लिए मुझे जो भी करना पड़े करूंगी काजान को सामारी सचाई में बता कर रहोंगी कल तक जो हनीमून पर ना जाने के बहाने तलाश कर रही थी इस वक्त वही हनीमून पर जाना चाह रही थी चंद दिन वह इस गलीज शक्स से पर चाहे थी के यहां से तो चली जाएगी लेकिन ये चंद दिन गाजान की कुर्बत में कैसे बताएगी इस बात का शायद उसे अंदाजा नहीं था निजिद में कमसकम गाजान के साथ नेकी कर गई थी और यही नेकी उसे भारी पढ़ने वाली थी भारी होते सर के साथ इसकी आँख खुली बाजो पर दबाव महसूस करके इसने बायर जानिब नजर दोड़ाई जहां जवेरिया बेसुत सो रही थी जवेरिया को देखते उसे रात का सारा मनज़र याद आया एक्दम चहरे पर पशीमानी नुमाया हुई अपनी बेखत्यारी में वो कल रात सारी हुदूद तोड़ चुका था मुंता सुल्तान की अजियत इस हद तक दिमाग में हावी थी कि अपनी बेखत्यारी को समा ली नहीं पाया बाजों से उसका सर उठा कर तक्ये पर रखिये वो बैट से नीचे उतर कर सोफे पर जाकर बैठा बालो को मुठ्यूम भेच कर इसने खुद को गया सजा देना जाही ना बेखत्यार तो वो कभी नहीं रहा अपने जजबात को सदा दबा कर रखने वाला शक्स आज हा चुका था जवेजया का सामना करने की इसमें हिम्मत बाकी नहीं थी सद शुकरिया बिता कि वो सो रही थी रेश होकर वाशरूम से निकल कर कुछ देर बाद वो अपनी सेया प्राडों में बैठा आफिस के जानिब रवा दवा था डीब रेड लॉंग गाउन नुमा मैकसी पहने कांधे पर एक चानिब टूपटा सेट किये हलका फुरका मैक अप किये जाब के हालों में लिप्टी वो नीचे आई जा रहें मेरे बच्चे समरीन बेगम ने आगे बढ़कर मुंता सिल्टान को कले लगाया एक चानिब खड़ा हमदान ये मनज़र नहायत तनफर से देख रहा था इतना डराने के बाद भी मुंता सुल्टान की हमत दाद के काबिल थी जी मॉम मुंता ने धीमे से जवाब दिया और एक नज़र हमदान की जानिब डैल गाजान ने खुदी आगे बढ़कर हमदान को गले लगाया लेकिन हमदान की एकड़ कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी हमदान भाई गाजान से नाराज मत हो इन्शालला हम जल्द लोट आएंगे आपको तो चाहिए कि आप हमें खुशी खुशी अलविदा करें लेकिन आप तो गाजान को दास करके बेज रहे हमदान की तीकी नज़र मुंदाह की जानिब उठी जिसके चहरे पर हमदान के लिए पहले से तनफुर और तमसकर मौजूद था मुंदाह से जवाब की उसे तवक्का नहीं थी कल राज कुछ नडराने धमकाने के बाद भी उसके सामने शान से खड़ी थी गाजान का नॉर्मल रवया जाहर कर रहा था कि मुंदाह ने शाहद उसे कुछ नहीं बताया और यही चीज़ हमदान को परिशान कर रही थी देखो अब तो तुम्हारी भावी भी कह रही है गाजान ने भी उमीद कल्ब नजरों से हमदान की जानिब देखा मैं ठीक हूं भाई आप जाएए हमदान आगे बढ़कर गाजान के गले लगा अलविदाय कल्मात अदा किये वो दोनों बाहर की जानिब बढ़े मुंताहन एक तीकी नजर हमदान की जानिब डाल कर हाथ लाया था जैसे उसे गुडबाय कहना चाह रही हो लबो पर चमकती तमस्खराना मुस्कुराएट हमदान को अपना मजाक उड़ाती लग रही थी हमदान तनीमी रखो के साथ उपर बढ़ गया मज़िद खड़े रहने के इसमें सकत नहीं थी जवेया की आँख तकरीबान बारा बज़े के करीब खुली थी मकमल नीन लेकर वो इस वक्ताजा दम थी हाशिर की बेख्तियारी सोचकर लबो पर शर्मगी मस्कुराइट चमकी थी फाइनली हाशिर अली हमदानी मैंने तुम्हें पा लिया मुझे उमीद नहीं थी कि मेरा इंतजार इतना थोड़ा होगा उफ तुम्हारी बेख्तियारी तो एक तरह तुम्हारा मुझसे नजर चुरा कर चले जाना मुझे अलग एससाथ दे गया डाक गरीन हाफ सिलीलेस शर्ट के साथ गरीन ही ट्राउजर पहने लंबे घने बालों को कमर पर बिख्राए वो लाउंच में बटी गरम कॉफी के मज़े ले रही थी स्क्रीन पर बिलिंक करता हमदान के नाम ने जवेरिया को तवर्ज़े की जी लबों पर बेसाखता मुस्क्रहट आई फॉरण से पहले इसने कॉल पिक की हेलो जवेरिया फॉरण से पहले मेरे फिलेट में पहुचो और मुझे इस वक कोई बाहना नहीं सुनना वना आज मैं हाशिर अलि हमदानी का लिहाज भी नहीं करूँगा जवेरिया के बोलने से पहले हमदान ने अपना हुकम साधिक किया था जवेरिया के माते पर पसीना चंका था क्या हुआ हूआ हमदान? जवेरिया को दहिला रहा था ओके मैं आती हूँ प्लीज तुम मत आना जवेरिया फोन कान से लगाए उपर के जानी पड़ी थी जल्दी से हैंड बैक लेकर हान समा को अपनी अम्मी के घर जाने का बहाना बना कर वो तेजी से निकलती चली गई हमदान फ्लेट का दर्वाजा खोलकर वो उसे पुकारती अंदर दाख खिली दोनों रूर्स ने देखने के बाद भी वो उसे कही नजर नहीं आया एक तो इतनी अमर्जेंसी में बुलाया अब ना जाने कहा चला गया है जवेरिया हैंड बैक सोफे पर पटक कर खुद भी वही दराज हुई थी मुबायल निकालकर इसने हमदान का नंबर डायल किया लेकिन कोई जवाब मौसूल नहीं हो रहा था कुछ दिर बाद से लेट का दर्वाजा खुला था और हमदान अंदद आकिल हुआ नकसक सा तयार रहने वाला हमदान सिद्धी की इस वक्त उलचे बिकरे हुलिये में जवेरिया को चौंका गया शर्ट के खुले बटन उलचे बिकरे बाल और आम सी चपल पहने वो हमदान सिद्धी की से बहुत अलग लग लग रहा था जवेरिया जो गुस्से में भरी बैठी थी हमदान का हाल देखकर फौरण आगे बढ़ी लेकिन इसने फौरण जवेरिया को खुछ से तूर धकेला जवेरिया बेसाखता जमीन बोस हुई बेसाखता आहां मूसे निकली थी आगे बढ़कर इसने सेंटरल टेबल पर मौझूद डेकोरेशन आइटम को दूर फेंका था जवेरिया बेसाखता दहली नजाने किसने हमदान सिद्धी के कुस्से को टका दिया काउच को इसने पीछे की जानी बुल्टा शेल्ड पर रखी तमाम चीजों को इसने धात मार कर गिराया जवेरिया में हिम्मत पाकी नहीं थी कि उटकर हमदान को रोक पाती जानती थी अगर इसने हमदान को रोकना चाहा तो उसे भी वो बाहर फेंक देगा शिकता चिलाता वो जवेरिया के कानों पर हाथ रखने पर मजबूर कर गया जवेरिया जमीन पर बैठी तमाशा देखने में मगन थी बाद उन उटती टेसों को इसने नजरनदास किया इस वक्त हमदान का जुनूनी पन जवेरिया की तवज्जे का मरकस बना हुआ था तमाम चीजों की तबाहि के बाद वो एक जानिब जमीन पर बैठा था जवेरिया उटकर किचन के जानिब गई और पानी का गिलास भर कर वापस हमदान की जानिब आई थी पानी का गिलास इसने हमदान के सामने किया जिसे हमदान ने एक सांस में खाली करके दोर फिका काश चूटने के आवाज लाउंच में गौँच कर मादू हुई एक दम जवेरिया इसके करीब आई थी क्या हुआ है गुटनों के बल बैट कर इसने हमदान के चहरे को हाथ के पहले में थामा था हमदान ने फौरण इसके हाथ जटके मैं चली जाओंगी और लौट कर भी नहीं आओंगी जवेरिया एक दम उठी थी और बैग उठा कर बाहर के जानी बढ़ी एक कदम भी अगर बाहर निकाला तो टांगों से महरूम हो जाओगी इसकी धंकी सुनकर जवेरिया के कदम थम चुके थे हमदान धंकी देकर अंदर के चानी बढ़ गया जवेरिया ने घहरा सांस लेकर रुख मोड़ा और इसके पीछे कमरे में आई थी जो बैट पर एक चाने सर के बालों को मुठी में चकड़े बैठा था वो समझती क्या है अपने आपको उसको मैं ने डराया दमकाया लेकिन इस पर उल्टा सर हुआ क्यों लेकर गई वो भाई को मेरा भाई है वो सिर्फ मेरा है किसी का कोई हक नहीं इस पर वो घटिया कल की आई हुई लड़की मेरे भाई को मुझसे दूर कर देगी उसे मैं चान से मार दूँगा चली गई हो मेरे भाई को लेकर और मैं कुछ कर नहीं पाया जवेरिया मामले की तहे तक पहुंची थी योगिनन हमदान सिद्धिकी का भाई नामा शुरू हो चुका था जवेरिया के चहरे पर पेजारियत के तास्वरा नुमाया हुए जवेरिया चहरे पर नर्ब मुस्कराहट लाकर हमदान के बराबर बैट गई देखो मैं चानती हूँ कि तुम उस लड़की से नफरत करते हो और तुम्हारे भाई की लाइफ में भी वह आ चुकी है लेकिन हमदान इन सब को सोचकर तुम क्यों अपनी लाइफ खराब करना चाहरे हूँ तुम्हारे भाई को अगर तुमसे महबत होती तो कभी तुम्हारी मर्जी के बगए शादी नहीं करते तुम्हारी खुशी के खातिरों सब कुछ करते वो हनीमून पर ना चाते लेकिन वो गए क्योंकि उसे तुमसे महबत नहीं है तुम अपनी महबत को अपने उपर सवार मत करो हमदान कि कल को जब वो तुमसे मुकमल दूर हो जाये तो तुम उनके लिए अपनी जान दे दो या फिर खुद को कोई लुकसान पहुचा लो यह सरसर बेवकुफी होगी अगर वो तुमसे एक मील दूर होए तो तुम सो मील दूर हो जाओ चलो हमदान वो भाई है तुम्हारा कोई महबूबा नहीं जिससे तुम अपने साथ बान कर रख सकते हो तुमने मुझे डरा ही दिया था नजाने ऐसा क्या हो गया है बलकि मैं तो तुम्हें गुड न्यूस सुनाने वाली थी फाइनली हाशिर अली हमदानी मुकमल मेरा हो गया इस शक्स की अना कर राट तूट चुकी है जानते हैं उस शक्स ने मुझे बहुत रुलाया है हाशिर अली हमदानी का अना परस्ती कबुत पाश पाश हो चुका है अब बस जल्द अजल मुझे प्रॉपर्टी अपने नाम करवानी है क्योंकि मज़िद में उस शक्स के करीब नहीं रह सकती और जल्द में तुम्हारे भाई की बेज़दी का बदला भी उस शक्स से ले लूँगी बिना ये जाने किसकी बाते सुनकर मकाबिर शक्स का चेहरा जबत से लाल हो रहा था जवेरिया बोलती चली गई बोलते हुए इसमें हमदान के कांदे पर सर रखना चाहा लेकि एकदम हमदान अपनी जगे से उठा था जवेरिया भी चौकी थी और अपनी जगे से उठी थी हमदान क्या हुआ हमदान जवेरिया की आवाद सहलक में अटकी तुम्हारे मेरे भाई के बारे में उल्टा सिधा बोलने की हिम्मत कैसी भी हम्दान ने एक हाथ से उसके गर्दन जखड़ी थी और दूसरे हाथ से इसके बालों को सकती से गिरफ्त में जखड़ा जवेरिया की आँखे बाहर कुबली और आँखों से आंसु बहे थम्दान का गर्दन पर दबाव हर दर्जे ज़्यादा था एकदम जवेरिया की आँखों के आगे अंधिरा आया मौत इसको अपने सामने नजर आई इससे पहले उबेहोश होती हम्दान ने से जोर से धक्का दिया बेसाफ़ता और साइट टेबल से ठक्राई थी और माथे पर जखा माया आईंदा अगर मेरे भाई के बारे में वकवास की तो तुम्हारा मूँ तोर दूँगा जवेरिया हाशिर अली अपनी माँ से जब मैं कुछ नहीं सुन सकता तो तुम तुम जैसी दो टक्के की औरत से कैसे सुनूँगा शोला बार निगाहों से देखता नमली उठा कर उसने जवेरिया को धंकाया और हाँ आईंदा अपनी महबबत के किसे मुझे सुनाई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा नीचे जुकर दो बारा बाल जकर कर इसने अपने अलफास का जहर जवेरिया पर उंडेल कर वो कमरे से निकलता चला गया बेबसी बैठी जवेरिया आंसु बहाती रह गई थी सुईजर लेंड के मौसम ने मुझसा सुल्तान को अगर खुशगवारी बक्षिशी थी तो उसे ठिचरने पर मजबूर भी किया था दोनों कपल सफर के दौरान खूब इंजॉय करके आखिर कार्स विजर लेंड की हसीन दुनिया में पहुँच चुके थे हसीन नजारों ने गोया मौनतहा की सारी जहनी कसाफ़त को चन पल के लिए शायद दूर किया था आफाक मारिया भी अपने रूम में आराम करने जा चुके थे लेकिन गाजान का इरादा मज़ीद खुमने का था मौनतहा जो आज के सफर से ठक चुकी थी अभी बैट पर लेड़ी थी कि गाजान को कम साधिर हुआ था बीवी एक वाक मेरे साथ काजान ने हाथ बढ़ा कर मौनतहा को मतवज़ किया उसका हाथ बढ़ाने का अंदाज मौनतहा को न जाने बेचैन कर देता था क्योँ चाकर भी वो हाथ थामने के लिए खुद को रोक नहीं पाती थी बीवी जल्दी से चेंज करे मैं आपका वेट कर रहा हूँ रेड वेलवेटी लॉंग मेकसी इसने मौनतहा की जानी बढ़ाई ड्रेस देखकर मौनतहा हैरान हुई ये ड्रेस इसके कपड़ों में नहीं था हैरान मत हो चाहिए चेंज करें गाजान इसकी मुश्किल समझ चुका था मौनतहा बिना कुछ कहे ड्रेस दिये वाश्रूम के जानी बढ़ गई कुछ दिर बाद रेड लॉंग मेकसी पहने इसके उपर लॉंग कोट पहने सर पर उनी टोपी लिए गाजान के हम कदम थी कैसा फील हो रहा है गाजान ने जरा सा जुक कर सरगोशियान अंदाज में कहा हाथ पर गरफ्त मजबूत थी बेटर यक लबजी जवाब दे कर ओ खामुश हुई एकदम गाजान ने एक बाजू कमर के गिर्द हाइल किया मौनतहा एकदम कांपी थी ये खुबसरत जगे सिर्फ आपको बेटर फील करवा रही है तो क्या खयान कुछ रोमेंटिक फील ना करवाया जाए हौक सदा सी नजरे इसने गाजान की जानिब की जिसके आँखों में दहकते जजबातों ने मौनतहा को सटपाटा आने पर मजबूर किया बीवी, आप बहुत मासूम हो गाजान के कॉम्प्लिमेंट पर मौनतहा की पलके लर्जी आपकी ये मासूमियत ये पाकिज़ की मेरे दिल को अनोके जजबात से दोचार कर देती है शायर जिनकों मैं कभी कोई नाम ना दे पाऊं कभी कभी मुझे लगता है मेरे इज़ार में कोई कमी है महबत का हर कीमती लफ मुझे आपकी जात के सामने छोटा लगता है मौनतहा को गाजान के लफ लफ इज़ार किसी गहरी खाई में धकेल रहा था इस इज़ार के जवाब में मौनतहा को समझ नहीं आ रहा था वो क्या बोले जानती है ये भी सच था कि मुन्टभा की लाखों कोशिश और शिक बाद भी और गाजान के हख से रूकरदानी नहीं बरत रही थी क्या वो शक्स अत्नी गहरी मुहबत करने लगा था कि मुन्टभा को खबर भी नहो पायी थी मजीद फासला तै किया इसने मुंतहा की पेशानी पर पूरहिदत लब रखे थे अर्बाजू कंदे पर रखे रात का पहर था इर्दिगिट लोगों की तादाद काफी हद तक कम थी मुंतहा ये गोना शुकर भी अदा किया कि यहां पर लोगों की मौजूद की कम है मेरी थी आप और हमेशा मेरी रहीए का गंभीर अंदाज में कहकर इसने दोबारा माते पर लव रखे थे मुंतहा की रूप तक संसनाई थी चन्द लफजों नहीं मुंतहा का सुकून गारत किया वो शक्स ना जाने क्या कहे गया था इतनी गहरी बात इतने गहरे अलफास में कि इसने मुंतहा का दिन धरकने पर मजबूर कर दिया सचाई का जरासा भी इद्राक अगर कासान को हुटाता तो इस शक्स को शाद अपने इजहार पर शर्मिंदगी होती ये मुंतहा की अपनी सोच थी अगर कासान सिद्धी की की सोच जान जाती तो ऐसा खयाल भी कभी मन में ना लाती मारिया का रवईया यहां कर भी सर्द ही था शाय सिजरलेंड के थंडे मौसम ने मारिया के हवास जजबात सर्द कर दिये थे गाजान और मुंतहाने के सामने तो वो नॉर्मली बात कर दी लेकिन कमरे में आकर चेंज किये कमफर्टर में खुसक चुकी थी आफाक जो इसके ये रात के प्लैन बना कर बैठा था इस पर पानी फिटता नजर आ रहा था काउच पर बैठा वो हाथ में सिग्रेट थामे जविलिया के पुछत गूर रहा था बोजल आँके नीन से पुड़ थी लेकिन शायद आज चाक कर वो नजाने कौन से तक्रीफ को सुख देना चाह रहा था अपने कुर्दा गुनाहों का शायद इसके पास कोई हल मौजूद नहीं था मारिया का तकलुफाना अंदास आफाक की हिमत को तोड रहा था वो शायद अब कुछ सुनना ही नहीं चाहती थी लेकिन शायद आफाक को भी जिद हो चुकी थी कि वो उसे मना कर रहेगा यकलक्त एक ख्याल ने आफाक की दिमार को घेरा था फोन उठा कर वो बाहर के जानी बढ़ा दर्वाजा खुलनी और फिर बन होनी की आवाज सुनकर जवेरी ने करवट बदर कर पीछे देखा वो इस वक्त से जाग ही रही थी आफाक की जानी देखने की भी हिमत नहीं थी और इससे बाद भी करना चाहती थी मारिया इस वक्त ऐसी उज़न में उज़ी थी कोई रहा उसे समझ नहीं आ रही थी आफाक नजाने इस वक्त कहां गया था उसको एकदम तश्वीश हुई जवरिया अपनी जगे से उठकर दर्वाजे की जानीब आई हलका सा दर्वाजा खोलकर इसने बाहर जाका जहाँ आफा करीडर में खड़ा किसी से महुख गुफटगू था आफा की नजर बेसाखता मारिया के जानीब गई लेकिन इसने फूरर नजर अंदास किया और गुफटगू का रुप भी बदला या माई बेबी डव यू टू माई बेबी बाई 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 सी यू सून आफा की शरारत की रख फड़की थी और पल भर में इसने अपनी टोन चेंड की मारिया इसके अलफास सुनकर हकबकर रह गई आफा किसी और के साथ ये क्यों कर मुम्किन था आँखे नमकीन पानियों से भरी जैसे से वो बिस्तर पर आकर दराज वी कुछ देर बाद आफाक भी अंदर दाकिल हुआ और मारिया के बराबर में दराज होकर रुख बदल गया लबो पर शरारती मुस्कुराहट नुमाया थी अतनी सिस्कियों का गला गूती और दम सादे लेटी थी लेकिन आफाक से पूछने की हिमत नहीं थी रोते हुए न जाने कब इसकी आँख लग गई थी उसे खबर नहीं हो पाई अलारम के आवास से उसकी आँख खुली थी जल्दी से करवड बदल कर इसने आफाक को देखना चाहा लेकिन खाली जगे देखकर वो हक तक रह गई आफाक कमरे में मौजूद नहीं था अपनी साइड से उठकर वो चपल पहन के ने के लिए जुकी थी जब साइड टेबल पर रखे एक सफ़े ने इसकी तवज़े खीची शकी नजरोसस ने वो सफ़ा पकड़ा इस पर लिखी कई तहरीर पढ़कर मारिया कर रंक फक हुआ मारिया मैं जानता हूं कि मैंने तुम्हारा दिल दुखाया है तुम्हें रूलाया है अब अगर मैं चाहूं भी तो माफी मुम्किन नहीं है इसलिए मैंने हम दोनों की लाइफ के लिए एक फैसला किया है मैं फेरीटेल केस्टल पर तुम्हारा इनतिजार करूँगा उमीद करता हूं ये फैसला हम दोनों की लाइफ के लिए अच्छा थाबित होगा प्लीज आज आखरी बार मेरी खौाइश का इतराम कर लेना गलू ड्रेस और वार्डोप में हैंग है उसके साथ तमाम लौजमात भी मौजूद है उपहन कर मैं तुम्हारा रिजॉर्ट में इंतिसार करूँगा प्लीज जरूर आना नीचे कुछ देर में एक बलेक गाड़ी आकर रुकेगी इसमें बैटकर जाना वो तुम्हें मन्जिल तक पहुँचा देगी मारिया के हाथ से इस जलता वो सफ़ा दूर जा गिरा सुनसी वो अब भी उस तहरीर को दिमांग में ताज़ा दम कर रही थी रात में किसी लड़की से बात करना और अब किसी फैसले का जिकर करना मारिया खलक खुशक कर गया चेहरा ये खलक सफेद हुआ था नहीं आफाक को मैं कोई फैसला नहीं करने दूँगी मैं चाऊंगी और इन्हें इस फैसले से रोकूंगी तेज़े से उटकर और ड्रॉप की जानी बढ़ी और इसमें हैंग, बलूर, सकर्ट और टॉप देखकर मारिया की हैरत यकीनी थी बिना कुछ सोचेस ने वो ड्रेस थामा था और वाश्रूम की जानी बढ़ी कुछ दिर मो ड्रेस पहने और हैंड बैक थामे नीचे की जानी बढ़ी, मुबायल पर मुटहा को मैसेज सेंड किये, वो कारी में बैठी थी जो शायद इसी के इंतिजार में खड़ी थी दूसरी जानी मुटहा ने मैसेज देखकर आफाग को गुट लग का मैसेज सेंड किया और दोबारा गाजान की जानी आई जो रेहन फॉल का मंज़र देखने में मगन था मुटहा को अपनी जानी बाता देखकर और मुस्कुराया थोड़े से लब फैला कर इसने जवाबी मुस्कुराया गाजान को दी थी शाम को घलोटी थी हमदान की दिये गए दर्द के निशान अभी कलिब और माथे पर मौजूद थे हमदान की जुनुरी अंदास से वो अच्छी तरह वाकिफ थी लेकिन आज कंदास जवेरिया को रूह तक जखनी कर गया हाशिर को वो इस बारे में क्या जवाब देने वाली थी इस वक्त इसके दिमाग में कुछ नहीं आ रहा था फुल्स लियूस शलवार सूट के साथ इसने डुपटा अच्छी तरह गर्दं के गिर्द लपेटा माथे के जखम को इसने मेकप से हलका करना चाहा लेकिन शायद जखम गहरा था बैट पर लेटी नमाखों के साथ वो हमदान के जल्म को ही सोच रही थी जब हाशिर अंदर दाकिल हुआ जवेरिया ने नजर फेरी हाशिर भे एक नजर डाल कर टाय की नौट डिली के काउच पर दरास हुआ कमरे में गंभीर खामुशी ठाय थी कुछ देर बाद हाशिर की आवाज ही फिजा में कुजी थी आ जाओ खाना खालो बाद का कोई सिरा हाशिर की हाथ में ही नहीं था बे तुका सवाल करके इसने जवेरिया को मतवज़े करना चाहा मुझे भूक नहीं है करवट के बर लेटी जवेरियन जवाब दिया कर रंग पक हुआ लेकिन जल्दी इसने संभाला आपको इससे क्या गर्स कि मैं मरू या जीओ जवेरिया ने शिक्वा हाजिर था हाशिर के माती पर बल नुमाया हुए जवेरिया मैं कुछ पूछ रहा हूं ये जखम कैसा है हाशिर ने सकती से पुछा वाश्रूम में गिर ग किया था मुझे नहीं खाना क्या आपको सुनाई नहीं ते रहा जवेरिया के हड़धरमी वाज़ थी एकदम हाशिर ने हाथ पकल कर उसे खड़ा किया हाथ में एकदम दर्द की टेस उठी जिसे वो लब में ही दबा गई हाशिर आप मेरे साथ जबरतसी नहीं कर सकते जवे जवेरिया टस से मस नहीं हुई हाशिर ने जबर्दस्ती कंदों पर दबाव डाल कर उसे बिठाया दूसरी चेयर पर बैटकर इसने थोड़े से चावल जवेरिया की प्लेट में डाले लेकिन यहां भी शायद इसका जब आजमाना चाह रही थी चमच भरकर इसने जवेरिय और चमच वापस इसकी जानी बढ़ाई आखों में नर्म तासुरात थे बिना बोले भी वो शक्स शायद जवेरिया को हिम्मत दे रहा था इस वक्त हाशिर के जहन से शायद मुंतह सुल्तान कहीं महूं हो चुकी थी सामने अगर किसी काक्स था तो बस वो जवेरिया का ही थ गारी से उतर कर वागे बढ़ी इर्द गिर्ट चहल पहल और खुबसूरत मनजर भी इसकी तवज़े नहीं खीच पा रहे थे एक जग्यों से लोगों का चमगटा नजर आया आफाक का कहीं भी नामनशान मौजूद नहीं था एकदम मारिया को अकेला पर महसूस हुआ इस स सच था कोई लड़की इसकी लाइफ में आ चुकी थी आफाक नहीं आप मुझे नहीं छोड़ सकते आप ऐसा नहीं कर सकते साथ मौजूद लड़की ने हैरत मारिया की जानिब देखा बिना कुछ बोले आफाक उसे लिए लोगों के हुजूम की जानिब बढ़ा आफाक नह रश को हटाते वो सेंटर में आया मारिया की आँखे हैरत से खुली इड़की तमाम लोगों के हाथ में एक एक बलून मौजूद था जिस पर वाज़े हुफों में सौरी दर्च था नारिया की हैरत यकीनी थी आँखों की नमी खुदबा को थमी हम नजर इड़की डाली हर शक्स के हाथ में बलून मौजूद था एकदम नारिया आफाक के जानी मुड़ी जिसके हाथ में काफी तादाद में बलून्स मौजूद थे इन पर भी सौरी लिखा हुआ था मारिया की हाथ बेसाखता मों की जानी बड़े और हैरत से इसने अपने गालों पर हाथ रखे शायद जटके पर ढटका लग रहा था आँखी थी पहरत से फटने को थी जिसम का सारा खुन टहरे पर सिमट आया था ये सब मेरे लिए अलफाज थे कि जबान का साथ नहीं दे पा रहे थे इतनी खुबसुरत माफी की शायद मारिया को उमीद नहीं थी सारे रास्ते और मनाने की तरी की सोचते आई थी लेकिन यहां तो अलग मंज़र ही देखने को मिला था रोती आँखों के साथ वो नीचे जुकी थी और आफाज के हाथ कानों से हटाए और उसे खड़ा किया था धीमी मुस्कुराहट के संग वो उठा था ये अखलक मारिया आगे बड़ी थी और आफाज से तेजी से आफाज की गली लगी हैरान हने की बारी अब आफाज की थी मारिया की गली लगते ही सबने बलून्स को हाथ से आजाद किया और तालिया बजाई थी मुझे लगा आफाज आफाज आप मुझे छोड़ देंगे मैं बहुत डर गई थी आफाज मैंने आपको माफ किया इसके अलफाज सुनकर आफाज के जहरे पर मुस्कुराहट चमकी थी यगदम इसने गिरफ्त मजबूत की थी कमर पर इसके बाजू महसुस करके मारिया होश मेला थी अपने बेख्तियारी पर उसे शर्म ने आगेरा और इसने अलग होना चाहा लेकिन शायद अब ये मुम्किन नहीं था जिरे से आफाज में इसे खुद से अलग करके कंडे पर बाजू हैंड करके इसकी तवज़े सामने दिलवाई मैं जानता था तुम जरूर आओगी रात ही मैंने सुजीन को कहकर प्लैन तर्कीब दिया अब जिस वक्त तुम दर्वाजे में खड़ी थी कॉल बन हो चुकी थी वो अलफाज बस तुम्हारा दुआ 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 चहरा देखने के लिए कहे थी धीमे से कहकर ओपीचे रहता मारिया ने तेज़े से दिल के मुकाम पर एक मुका नसीब किया था और दोबारा सीमे में मूठ छुपा लिया आखेकार आफाज मारिया को मनाने में काम्याब हो चुका था शाद इसकी दुआएं रंग ले आई थी हाथ से वहां मौझूद तमाम लोगों को हाथ हिला कर उसने शुक्रिया अदा किया येकिनन सहल जिंदगी इनकी मुन्तजर थी मारिया मेरे कप्रे कहा है आफाज की हाथ खुनकर मारिया की हाथ में तेजी आई थी बेटा आफाज की सारी चीज़े तैयार करके किचन में आया करू चांती होना कितना लापरवा है सूबिया बेगम के चहरे पर चमकती मुस्कुराहट ने मारिया को शर्माने पर मज़बूर किया जी हमी मैं पूरी कर दिया करूंगी हलका पिले रंगे शर्ट के साथ रेड ट्राउजर और सर पर हलका सा पीला डुपटा ओड़ी वो भरे भरे वजूद के साथ किचन में आफाज के लिए नाच्ता बनाने के लिए ही मुदूद थी पांच माह का जायद अर्सा गुज़र चुका था आफा की कुर्बत मौ महब्बत की च्छाव ऐसी पूर कशिश थी के मारिया का पूर पूर इस महब्बत में निखरा था अगर जादती की गई थी तो फिर भर पाई इतनी दिलनशीन थी के कोई शिकवा शिकायत बाकी ही नहीं रही थी अब जाओ जल्दी से वन्ना वो यहीं आ धंकेगा दूबिया वेकम ने उसे किचन से बाहर भीजा इसकी हालत के पेशे नज़र इसका कमरा नीचे ही सेट कर दिया था सर इलाकर वो कमरे की जानी बड़ी जहां आफाक वेस्ट पहने बैट पर बैठा दर्वाजे की जानी भी मतवज़े था मुझे पता था आप यहीं मौजूद होगे रोज का काम बनता जा रहा है जिस दिन अम्मी को शिकायत लगाई ना फिर आपका फूला मूँ देखने वाला होगा मारिया के धंकी का कोई असर आफाक के चहरे पर मौजूद नहीं था मारिया ने नजर कमरे में डौडाई बैट से आफाक के कपड़े कायद थे वरलेट परदे के पीछे चुपाया गया था गड़ी का एक स्ट्रीप बंद था शर्ट पहने से पहले घड़ी हाथ में पहनी हुई थी आफाक आप छोटे बच्चों की तरह अतंग करने लगे है सलवाद सुनाती वो वार्ड्रॉप से कपड़े निकाल कर वापस बैट की तरफ आई जहां आफाक खुमार भरी नजरे इस पर ही गाड़े बठा था अब बोल क्यों नहीं रहे मारिया मस्ली सकती से बोली क्या बोलू तुम तो बोल रही हो तुम्हारी प्यारी सी मौनी डोस ले लू फिर अपनी भी सुना दूँगा शरारा से भरपूर लहजे में सुनकर मारिया की तेवरी चड़ी आफाक क्या है क्यों इतना तंग करते हैं मारिया चड़ी थी अपनी जगे से उठकर वो मारिया के जानी बाया क्या करूँ तुम्हारी सड़ीयल सा चहरा देखकर मुझे सुकून की एक लहर दिल में महसूस होती है और ये लहर तमाम दिन पर सुकून रखती है मारिया का हाथ दिल के मقام पर रखकर आंखों में ज्जाग कर कहा वो इसकी दिल की धर्कर में बढ़ा गया ठा इससे पहले वो मजीद करीब आता दिल के मुकाम पर हलका सा पंच मार कर इसमें आफाक को दोर धकेला अब मुझे आवाज मत दीजेगा वरना अम्मी को आपकी सारी कारस्तानी सुना दूंगी थमकी आमेज अंदाज में कहती ही वो मुड़ी हिती के आफाक ने डुपट्टा थाम कर उसे रोका था पल भर में गाल पर लव रखकर और मारिया के संबलने से पहली परार हो चुका था आफाक जो अपन हुजोर से चिलाए सरजटकर वो सुर्ख चहरे के साथ दोबारा कमरे से निकलती चली गई थी जिन्दगी चलते रहने का नाम है वक के साथ आगे बढ़ जाना ही समझतरी का मुझाहरा है और जो गम वो गुसे में जिन्दगी खुद पर रोक ले इससे बढ़कर बेवकुफ कोई नहीं है मुझा सुल्तान आगे तो बढ़ चुकी थी और अगर आदते लग जाएं तो महबबत से ज्यादा खतरनाक होती है इसके मवजूर की एक तहफूस की मानी लगती थी गासान अगर तहफूस था तो एक कड़ी धूबी पल-पल मुझा की जिन्दगी में थी हमदान का रवया वक्त के साथ-साथ बिगरता जा रहा था लेकिन मुझा सुल्तान भी जित की पकी थी बदला लेकर छोड़ती थी लेकिन पिछले कुछ दिनों से न जाने क्यों उसे हमदान से खौफ महसूस होने लगा था इसके नजर का जाविया बदल चुका था अगर पहले वो उसे डराता धंकाता भी था तो कमस कम इसकी आँखों में बेदीद्गी नहीं होती थी लेकिन पिछले किछ दिनों में वो भी खतम हो चुकी थी गाजान की बाई से महबब जू की तू थी मुंतहा ने बारहा हमदान की हरकत काजान को बताने की कोशिश की लेकिन शायद अभी ये सब मुम्किन नहीं था शायद किसमत उसे मजीद आजमाने के दर पर थी ये तीसरी मरतबा था जब मुंतहा ने काजान को बताना चाहा हेलो मुंतहा कैसी हो लाउंच में आते ही इसके उची आवाज मुंतहा को पकारा ये उनकी दूसरी मुलाकात थी रिस्टेप्शन पर तो लाइबास से मिल नहीं पाई थी लेकिन हनीमून से आने के बाद वो अचानक उसे शादी के मुबारक बाद देने आई थी अपनी बातों से उन मुंतहा को अच्छा खासा मुतासर कर चुकी थी कुछ इसके बादा के फैमिली तालुकात होने की वज़े से समरीन बेगम ने उसे खासी एहमियत दी थी कुछ फोन पर भी उनकी अच्छी खासी अलक सेलक हो चुकी थी इस वक भी कासान सिद्धी की गहर मौजूद की में आई थी राज भी औकासान की गहर मौजूद की में ही मौजूद थी मुनतहा बेसाफता आगे बढ़ कर उसके गली लगी खान समाकत चायका कह खे कर वो दोबारे लाउंच मे आई जहां लाइबा इसका मैगजीन देख रही थी मैं आटी को बिलाती हूँ मुंताहा न मुंताह इनी अ मत बिलाना देरासल मैं तुमसे ही मिलने आई थी लाइबा ने उसे फॉररं लोका मुंता सरहिला कर काउच पर बैठ गई कुछ देर बाद चाय का दौट चला मुंता एक रिक्वेस्ट थी अगर तुम मान जाओ मैं बहुत मान के साथ तुम्हारे पास आई हूँ मुंता चाउंकी थी क्या हुआ लाइबा? सब्सक्त ठीक है मुंता ने सवाली अंदास में कहा वो दर असल मुझे काजान से हल्प चाहिए लेकिन शायद हर बार की तरह इसने इस बार भी इंकार किया है कैसी हल्प चाहिए? दर असल मैं इसके साथ एक डिल करना चाहती हूँ पर वो मान नहीं रहा मेरे बाबा को भी उसने आखरी वक्त में इंकार करके तनहा कर दिया था लेकिन मैं दोबारा अपनी अना खतम करके उसकी जानी बढ़ी हूँ प्लीज उसे कहना मेरी ओफर मान ले मैं उस वक्त अपनी डूपते बिजनस को बचाने के लिए उसकी हेल्प की जरुरत है मुझे मैं इन्हें कैसे मनाऊ और बिजनस के मामलात उन्हें ने मुझसे कभी डिस्कस नहीं किये प्लीज मुन तहा उसे मना लेना प्लीज मैं तुमारा इहसान कभी नहीं भूलूंगी अपनी बाते इल्टेजाव से उसे उल्चा कर लाइबा खान जा चुकी थी और मुंताह सुल्टान सोच में डूबी थी किस बारे में गाजान से कैसे बात करे तुम तो कहते थे कि वो बहुत चाती लड़की है लेकिन जितना मैं उसे जान चुकी हूँ तो बहुत ही बेवकूफ लड़की है इतनी जल्दी मेरी बातों पर रतिबार करने लगी है कैफे कलम में बैठी वो सामने मौजुद हाशिर से मकाति थी मासुमित कर ढूंग उसके रग रग में है हाशिर के माथे की रगे तनी नहीं हाशिर वो बहुत मासुम लगती है यकिन करो उसे मैं अपनी बातों में ऐसा उचाती हूँ कि वो इन पर आँख बन करके इमान ले आती है जूट है सब जूट एक नंबर की धुके बाद लड़की है पहले मुझे फिर मेरे भाई पर और अब उस गाजान सिद्धी की पर अपनी महबत का जादू जगाया जोट फरेब इसमें कोट कोट कर भरा है तुम कहती हो ना कि मैं क्यों से तनी नफरत करता हूँ और क्यों इसका अजान सिद्धी की बरबादी चाहता हूँ हाशी शायद आज सारी सचाई खोलने के दर पर था जानना चाहती हूँ उसके सचाई मुबाइल उठा कर इसने गिलेरी का लॉक फोल्डर ओपन किया और अशर की और मुंताह की तस्विर इसके सामने की ये है उस लड़की की हकीकत ये मेरी साबिका मनकुहा है और मेरी कजिन भी हाशी ने कोया एक बहुत गहरी हकीकत लाइबा की गोश गुसार कर बेसाखता लाइबा की मुझ से निकला हाशी चेर से टेक लगाकर इसके तासरा देखने में मगन था जानता था हैरत का बड़ा जटका उसे लगेगा इस्तिया आराम से उसके तासरा देख रहा था लेकिन हाशी ने फौरन आफ करके पॉकिट में रखा मुझे दिखाओ वालियों से नवासी और नॉर्मल ही और तुम्हारी काजान से क्या दुश्मनी है लाइबा ने इस तफसार किया इसके वज़े से मुझे दो दो नुकसान हुए ये चन्ड अर्शा पहले की ही बात है जलार संस की प्रोजेक्ट पार्टी थी जहां बेस्ट बिजनस में परस इसने बिना सोचे समझे मुझे तमाम लोगों के सामने जलीन किया था जवाबर मैंने इस पर हाथ उठाया इस खबर को मीडिया ने हर दरजे उच्छाला था लेकिन मैंने अपने जराय इस्तिमाल करके इसको बन करवा दिया जगे जगे मेरी बद्नामी हुई थी और जानती कर अपनी शामत नहीं बिलवा सकती थी हाशिर मैं जानती हूँ आपके साथ गलत हुआ है गाजान सिद्धी की अना का मारा शक्स है और उसकी अना मैं तोड कर रहूंगी इवन उसकी बीवी खुद ये अना तोड़ेगी जूटी हमदादी जता कर इसने हाशिर की तवज्ज थे इस रब ने शायद इसकी रसी दरास कर रखी थी मकाफाते अमल शायद अभी बहुत दूर था अपनी बातों से अदाओं से वो अभी हाशिर को बेवकूब बना रही थी शायद हाशिर अली की किसमत भी उसे अभी मौके फराहम कर रही थी हमदान को वो चाह कर भी छोड नहीं पाई थी, महबत अब भी गहरी थी हाँ, एक तब्दिली इसमें जरूर आई थी अब इसने हमदान के पिछे भागना छोड़ दिया था रोम में बैठी वो टीवी की चानी मतवज्जी थी जब यगदम इसका सर घुमा, जी यगदम मतलाया तेसी से उठकर वो औश्रूम के जानी पढ़ी कुछ देर बाद गैर होती हालत के साथ वो बाहर आई दिन का वक्त था और हाशिर के आने का कोई उमकान बाकी नहीं था आँखों के आगे अंधिर अच्छा रहा था टवरियों को किसी अन्होनी का हसास हुआ कुछ दिन से इसकी ये हालत हो रही थी लेकिन वो इग्नोर कर रही थी एकड़म मोबाइल उठा कर इसने हमदान को मैसेज किया और खुद चेंज किये बाहर की जानी पढ़ी हानसामा को हमेशा वही बहाना बता कर वो कमड़े घर से निकल कर में डोट तक आई थी हमदान का इंतजार करती वो इल्गिट भी मतवज़े थी कुछ देर बाद हमदान की गाड़ी आकर रुकी गाड़ी में बैटती वो उसे सारी तफसील बता कर हास्पिटल रवाना हुई जहां डॉक्टर ने इस पर गहरा इंकिशाफ किया था फटी आँखों से रिपोर्ट थाम कर वो बाहर आई थी जहां हमदान सिद्धी की उसे इंतजार में कौफ सजदा था कोट लेकर इसने अल्मारी में हैंक किया गाजान को आड़ो कुछ परिशान सी लग रही थी शर्ट और ट्राउजर लेकर वो गाजान की जानी बाई गाजान ने कप्रेस के हाथ से लेकर साइट पर रखे थी और खुद इसके हाथ को थामा था बीवी मस्कुरहाट कहां गायब है गाल को सहला इसनी मुन्तहा की आँखों में देखा जो आज बोज़ल सी थी कहीं भी नहीं जबरदसी लबों पर मुस्कुरहाट तारी की कुछ तो गड़बर है तोनों हाथ कंदों पर रखकर इसने चहरा मुन्तहा के रूबरू किया नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है इन पांच माह में मुन्तहा ने कोई खौइश कोई जिद नहीं की थी खौइशा तल्ब महां मौचू होती है जहां महबत हो और मुन्तहा सुल्तान को गाजान से महबत तो नहीं थी लेकिन बीवी की फ्राइश वो बहुत अच्छे से निभा रही थी गाजान उसकी हर जरूरत हर खौइश बिना बोले पूरी कर देता था शायद वो शक्स इसकी रूह तक को छूक कर आया था जो हर सवाल को बिना जाने भी हल कर देता था महबत का नगमा पढ़ने वाला शक्स इस महबत को अपनी पूरी इमानदारी से निभा रहा था जवाबन महबत की इसने कभी मुंटा सुल्तान से रिमान ही नहीं की थी कोई आया था है आजगर में गाजान ने सवाल किया मुंटा की नजर हैरत से उठी काजान की आँखों में भी सवाल वाज़ था जी वो लाइबा आई थी हाथ मसलतिस ने कहा गाजान का हाथ फोरण खंदों से हटा और माते पर बल नुमाया हुए वो क्यों आई थी और आप उसे कैसे जानती है गाजान का लहजा यकलक सक्त हुआ मुंता का दिल दहला गाजान का लहजा हमेशा नर्म वो पुर्सकून होता था लेकिन आज इसकी लहजे में सक्ती थी वो कौफी मरतबा मुझसे मिल चुकी है मुंता ने उमलिया चटकाते वे कहा ओ आई सी गाजान बिना कुछ कहा ड्रेसिंग डूम के जाने बढ़ा मुंता बैट पर दरास भी वो क्या लेने आई थी यहां गाजान की सर दावा सुनकर वोच ली वो वो दर असल एक दिल के लिया आई थी मुंता को गाजान का लहजा सक्त लग रहा था कैसी दिल रुक मौड कर वो बैट के दुसरे किनारे पर बैठा चहरा इस वक्त जब्त से लाल हो रहा था जावन मुंता ने सारी तक्सिल इसके गोश को सार कर दी जैसे जैसे सुन रहा था गाजान की माते की रगे तन रही थी बीवी मैं आफिस के मामलात आफिस में रखना पसंद करता हूँ आज के बाद आप लाइबा से ना ही मिले तो बहतर है और ना ही कोई तालुक रखेंगी मैंने अब तक आप पर कोई पाबंदी नहीं लगाई लेकिन इस मामले में आपको मेरी बात माननी होगी गाजान का रहचा अडल था आप ओफर मान ले प्लीज मुन्ताहा ने आँखें वमेच कर कहा मबादा क्यों शक्स अपनी सुर कंगारा आँखों से मुन्ताह की जान ही ना ले ले कबुदर की तरह आँखें बंद किये लेकिन कोई जवाब नहीं आया मुन्ताहा ने डरते डरते आँखी खोली और पीची की जानिब देखा गाजान सिद्धी की करवट के बर ले चुका था मुन्ताह समझ चुकी थी कि वह बहस करना नहीं चाह रहा इन पांच महिनों में इतना चान चुकी थी कि गासान अगर नाराज़की का इज़ार करता था तो लब्सों की मार की बज़ाए खामोशी की मार मारता था एर इस वाग भी वह हुआ था इसकी नाराज़की को महसुस करके मुन्ताह की आँखे नम हुई पुष्ट को घुरे वो भी चुप चाप एक जानिब तरास भी जानती थी कि ये नाराज़की सुबह तक गायब हो चुकी होगी सर ये एक इन्वलॉक आया है आपके लिए आफिस में बेठा वाहें फाइल देखने में मगन था जब इसके पिये ने एक लिफाफ़ा इसकी जानिब बढ़ाया काज़ान ने हैरान नजरों से उस लिफाफ़े को लट पलट कर देखा लिफाफ़ा खोलकर इसने इसमें मौजूद पर्चा बहा निकाला हाशिर अली हमदानी का नाम एक देखकर इसको शदीद हरामगी हुई थी वो एक माफ़ी नामा था जिसमें हाशिर ने माफ़ी के साथ बिजनेस पार्टनर बनने की आफ़र भी की थी गाज़ान को यकिन नहीं था कि वह ना परस शक्स माफ़ी भी मांगेगा हाशिर अली और माफ़ी नाममकिन सी बात है गाज़ान ने से इन्वालप को दोबारा खुला इसमें एक पार्टी का कार्ड भी मौजूद था जिसमें लाइबा और हाशिर दोनों का नाम दर्ज था यानि वो दोनों बिजनेस पार्टनर बन चुके थे और गाज़ान को भी आफर कर रहे थे और उसी और मुंतहा को पार्टी के लिए भी इन्वाइट कर चुके थे कुछ सोचकर इसने कार्ड एक जानी बरका और सोच में डुबा बिजनेस की आफरों कभी भी मान नहीं सकता था लेकिन पार्टी में चानें की इसमें हामी भरी थी अलावाखान की सोच को वची तरह जानता था कि वो किस मकसद के तहर इसकी जानी बिजनेस के ओफर भीज रही है मुंतहक वो इस पार्टी में जरूर लेकर चाने वाला था कमरे में दाखिन होकर इसने रिपोर्ट को वार्ड रॉप के आखिरी खाने में चुपाया फिलहाल हाशिर को इस रिपोर्ट के वारे में कुछ नहीं बताना चाहती थी जवेरिया को इस वक्त हमदान का रवया परिशान कर रहा था इसने जब उसे रिपोर्ट दिखाई थी तो इसके चहरे पर कोई भी खास तासूर नहीं उबरा था बलकि इसने कोई खास नोटिस भी नहीं लिया था और यही चीज़ जवेरिया को परिशान कर रही थी अगर हमदान का रवया ऐसा था तो न जाने हाशिर का क्या रियक्शन होता बुआ अम्मा को जूस का कहकर वो कमफर्टर ओड़ी लेटी थी क्योंके चागने की हमत इसमें मजीद बागी नहीं थी घर आकर गासान ने इससे पार्टी का जिकर तक नहीं किया और रवया आज भी सर्दी रहा मुंतहा ने उसे बारहर पकारा था लेकिन वहाँ नामे जवाब दे कर खामोश हो गया था नाच्टे की टेबल पर बैठी वो लायानी सोच में मगन थी गाजान बेपरवासा नाच्टे के जानी मतवज़े था और यही चीज़ मुंतहा को हलकान कर रही थी पाच माँ की रफाक्त में यह पहला मरहला था जब गाजान इसे नारास सा था और पहली मर्तबा ही मुंतहा बेसकौन होई थी काजान को उस्सा लायबा के आने पर नहीं बланके मुंतहा के बात चुपाने पर आया था मुंतहा पर उसे अंधा इतिबार था बदले में अतिबार कही तमनाई था अपने लब्सों अपनी चाहत से इसने ये अतिबार जाहर भी किया था लेकिन मुन्ताह सुल्तान अभी शायद इस रर्म्स से अंजान थी अतिबार की कड़ी प्यों काजान को नहीं दे पाई थी काजान सिद्धी की अगर मुनफर्द शक्स था तो उसकी सोच इसके उसूल इसके इजादे भी सबसे अनोखे थे लेकिन मुन्ताह सुल्तान इन पाँच माँ भी उसे जान नहीं पाई थी या शायद वो जानना ही नहीं ठ्याती थी भाबी जी वो प्लेट पास करना हम्दान की आवाज में से खुआप सी कैफियत से जगाया मुन्ताह बेसाखता हम्दान की जानी देखा जो लवो पर पुर असरार से मस्कुराद सजाए नजरे इसके चहरे पर गाड़े मुन्ताह को पुकार रहा था मुन्ताह ने प्लेट उठाकर हम्दान की जानी बढ़ाई प्लेट को ठामती के साथी हम्दान ने अपनी हुम्दियों का लंस मुन्ताह के हाथ पर जगाया था मुन्ताह के माथे पर तेवरी नुमाया हुई बेसाखता इसने गाज़ान की जानी देखा लेकिन वो आज नाश्टे में इस हद तक मगं था कि इससे जरूरी कुछ भी नहीं लग रहा था मुंताह ने दिली दिल में हमदान को सलवात सुनाई थी मौम मैं चलता हूँ नाश्टे सफारिक होकर उठा था मुंताह भी बेसाकता उठी हमेशा उसे संब्रीन बेगम ही गाजान को सी ओफ करने का कहती थी लेकिन आज मुंताह खुद ही खड़ी हो चुकी थी संब्रीन बेगम के चहरे पर खुशगवारी नमुदार हुई मुंताह बदर रही थी दीरे दीरे ही सही लेकिन मुंतहा पर सम्रिन बिगम की बातों का असर होने लगा था गाजान को छोड़ने और बाहर तक आई लेकिन आज गाजान नहीं रोज की तरह अपना पूर नूर लिम्स अता किया था और नहीं महबत भरी नजर अता की थी मुंतहा यकदम रोहा सी हुई ठके कदमों से वंदर की चानी बड़ी थी दूसरी जानिम काड़ी में बैठा काजान सिद्धी की अपने रवये पर पशेमान भी था लेकिन ये बेयतिनाई जरूरी थी मुंतहा को वो गल्दी का एहसास तिलवाना चाता था और शायद मुंतहा को ये एहसास हो चुका था शीशे के आगे खड़ी वो अपने बाल सवानने में मगन थी जब दर्वाजे पर होती दस्तक ने मुंतहा की तवज्जे खींची डूपट्टा हलका सा कंदे पर फैला कर इसने आने वाले को इशारा दिया था बुआ अमा एक भारी सा बैग उठाए अंदर दाखिर हुई थी बहु वेगम एक आजान बाबा ने भेज़ा है शकूर अंदर दे गया था मुंतहा ने हैरानगी से इस बड़े से शॉपिंग बैग की जानिब देखा रख दे बुआ मैं देख लेती हूँ बुआ को जाने का शरा दे कर और बाकी मानदा बालो को सवार कर बैट की जानिब आई मैसेज की रिंग ने मुंतहा की दवज़े खिंची साइट टेबल से मुबाइल उठा कर इसने मैसेज देखना चाहा जहां का असान का नाथ वाज़े था ड्रेस और बाकी के तमाम चीज़े जो जरूरी होती है सब कुछ बैग में मौजूद है शाम में रेडी रहीएगा मैसेज पढ़कर मुंतहा के माते पर बल नुमायवे कल रात भी राज सुबा भी उसने मुंतहा को मुखातिब नहीं किया था अरब इस पार्टी के लिए औरडर दे रहा था यगदम उसे जिद चड़ी थी और तमाम चीज़ों को बिना देखे इसने अल्मारी में रखना चाहा लेकिन दोबारा मैसेज टोन बजी मुंतहा ने दोबारा मुबायल थामा बीवी जिद मत कीजिएगा और बैक खोल कर लाजमी सामान देख लेना वरना मैंने आकर खुद आपको तैयार करना है फिर मत कहिएगा कि गाज़ान सिद्धी की बेशरम हो गया है मुंतहा यखलक कांपी थी कि वो शक्स इसकी सोच तक रसाई हासिल कर चुका है इस हद तक वो से जान चुका था बैक खोलकर इसने बॉक्स खोला जहां खुबसरत मरून फ्रॉक नुमा सिल्की ड्रेस मौजूद था जिस पर हुआ गोल्डन शाइन वर्क इस फ्रॉक की शान बढ़ा गया था हर मर्तबा की तरह इसने इस बार भी मरून रंग ही चूस किया था मौन्टा को अड्रेस बहुत भाया था नजाने इस रंग से मौन्टा को अंसियत सी होनी लगी थी या फिर गाजान सिल्की की पसंद आला थी कि उसे वो बिना दिल की सुने भी उसकी लाई हर शे को एक नजर देखकर ही पसंद कर लेती थी दिल से वो इस बात को तस्लीम अब भी नहीं कर पाई थी लेकिन मौन्टा सुल्तान को रंगों की आदत हो रही थी बिना मौन्टा सुल्तान के अंदरोनी कैफियत जाने बिना किसी दर्दों तकलीफ के गाजान सिद्धिकी ने मौन्टा सुल्तान को पूर पूर बदल दिया था बाकी की लाजमात भी इसने देखना चाहे जिसमें एक वाइड बॉक्स में बड़ी बड़ी गोल्डन एंटिक यरिंग्स मौजूद थे चमकते स्टून से मज़ियन वो यरिंग्स मौन्टा को आँखो को खेरा कर रहे थे कास्मेटिक का सामान देखकर मौन्टा ने सर पकड़ा उफ बेसाफ़ता मौन्टा के मुझे निकला हर बार किद़ रहा कास्मेटिक का बड़ा सा स्टॉप मौजूद था मौन्टा ने बेसाफ़ता ड्रेसर के जानीब नजर दोड़ाई जहां लातादात परफ्यूम्स कास्मेटिक का सामान कर्ज हर चीज की भरमार थी ड्रॉर में भी मौन्टा के मेकप की भरमार थी ये सोच दिमाग में हावी हुई थी कि अब ये सामान कहां रखेगी ड्रेस को अल्मारी में हैंड करके वो बाकी सामान भी वाल ड्रॉप में रखकर नीचे के जानी बरी थी इतनी जल्दी वो गाजान सिद्धी के बात मानने वाली नहीं थी ये हाई हिल्स इस ड्रेस के साथ ज्यादा अच्छी लगेगी शिशे के सामने खड़ा वो बाल सैट करने में वगन था जब मुंता पर इसकी नजर पड़ी जो शूरेक के सामने खड़ी शेशोपन में मुब्तिला थी गाजान की आवास सुनकर चौंकी थी और इसकी नजर मरून हाई हिल्स पर गई मुंता ने किनकियों से पीछे के जानिब देखा वही महरून ड्रेस पहने वो गाजान के साथ आज पार्टी में जाने के लिए तयार थी बालों को लूस करल की नेचरल मेकप के साथ वो गाजान को हद दरजे प्यारी लग रही थी लेकिन लबो पर लगी मद्धम लिपिस्ट्रिक काजान को पसंद नहीं आ रही थी खुद पर परफ्यूम छिड़क कर इसने कोड के कॉलर को ठीक किया लेकिन कुछ सोच कर इसने कॉलर दोबारा खराब किया और मुंताह की पिछे खड़ा हुआ दिल की हालत पर पत्थर रखे वो एक रोबोट की तरह तैयार हो रही थी रेक से एक सिल्वार डुपर दो पट्टी चपल पहनी और वापस मुडी जब काजान एकदम इसके सामने आया एकदमों चौंकी और कदमों को रोका बीवी ये कॉलर ठीक नहीं हो रहा है आप हेल्प करेगी अब रोच का कर इसने कहा मुंताह ने बेसाकता सर उपर करके गाजान की जानिब देखा और कापते हाथों के संग कॉलर की जानिब हाथ बढ़ाए गाजान की हाथ भी हरकत में आए और मुंताह की नाजोक कमर के गिर्द हाला बना गए मुंताह यकलक कापी थी गाजान मुझे कॉलर ठीक करने दे उधिरे से मन मनाई तो वी-वी करे ना आपको किसने मना किया है वो जान कर अनजान बना कॉला ठीक करके इसने पीछे होना चाहा लेकिन गाजान की गिरिफतने से नामुम्किन बनाया हाई हील्स पहनेगी आप और लिपिस्टिक रेड लगाए एक हाथ कमर से हटा कर लबों से लाइट पिंक लिपिस्टिक मिटाई मुंतहा की लब कपकपाई थी दीमे से कहकर वो पीछे हट गया और वो दोबारा शीशे के आगे खड़ा हुआ मुंतहा बिना कुछ बोले डुपटा बैट से उठा कर गले में पहना और हैंड बैग में जरूरी चीजे रखने लगी काजान इसकी सब हरकात और सकनाच देख रहा था साइड टेबल से कीचेन और वालेट उठा कर तो दर्वाजे की जानी बढ़ा जल्दी आए मैं वेट कर रहा हूँ पीछे मुड कर इसने कहा लेकिन शायद मुंतहा पहले ही जाने को तैयार थी और उसकी पीछे चंद कदमों के फासले पर ही थी बैजान बेसाखता आगे बढ़ा था माथे पर टेवरी नुमाया हुई हैंड बेग इसके हाथ से लेकर दूर उच्छाला और उसे लिए बैट की जाने बाया ये सब इतनी अचानक हुआ था कि मुन्तहा को समझ नहीं आई थी कि पल भर में ये क्या कारवाई हुई है बैट पर बिठा कर वो रैक के जाने बाया और वही हाई हिल्स उठा कर वापस आया मुन्तहा की रियर की हड़ी में संसनाट दोड़ी ना जाने उशक सब क्या करने वाला था हाई हिल्स इसने मुन्तहा के कदमों में रखी मुन्तहा ने एकदम पाउं समेटे पहने गाजान ने हुकम दिया लेकिन मुन्तहा ने पाव आगे नहीं बढ़ाई गाजान के माते की तेवरी चड़ी एक नजर इसकी देख कर उतने के बल जुक कर इसने मुंतहा के पाओं से वो दो पटी चपल दूर फेंकी थी पाओं पर गाजान सिद्जी के कलंप महसूस करके मुंतहा संसनाई थी चपल को गुसे से दूर फेंकने पर मुंतहा ने एकदम आखे मैची जरासर ट्राउजर उपा की जानिब करके इसने मुंतहा की बंडली में पायल देखना चाही सच शुकर था कि पायल मुंतहा के पाउ में ही मौजूद थी वरना आज गाजान के हत्यों मुंतहा की खैर नहीं थी पाओ को उठा कर उसने मुंताओ के पाओ में वो हाई हील्स पहनाई थी माथे के बल गाजान के तैश का पता दे रहे थे हाई हील्स पहना कर वो यगदम उठा मुंताओ यगदम पीछे के जानिब जुकी थी हाथ से खीच कर इसने मुंताह को मुकाबल खड़ा किया यकलक्त वो लुड़ खड़ाई थी इससे पहले वो गिरती सीने पर हाथ रखकर इसने फुट को गिरने से बचाया गाजान ने भी फोरण सकती से कमर को जगड़ा था और एक हाथ से गाल पर आई लटको हलका सा खीच कर कान के पीछे अर्था कमर पर गिरत तो सकत थी लेकिन मुंताह सुल्तान के लिए वो तकलीफ का बास नहीं थी बीवी आइंदा मेरी बात से इनराफ मत कीजेगा वनना मेरी बेरुकी सेह नहीं पाएंगी पहले भी कहा था आज भी कहता हूँ नर्मी पसंद है और मुकाबल से भी नर्मी चाहता हूँ तोस जोर जबरदस्टी का कायल मैं सिर्फ और सिर्फ आप के लिए हूँ सांसों की गरम महकार चहरे पर फेंक कर वह हलका सा दूर हुआ मुका ने रुका सांस बहाल किया लेकिन ये सिर्फ पल भर के लिए था रेड शेट लगा कर जल्दी नीचे आये का वरना लबो को सहलाए बात अधूरी छोड़े वो उसे अपनी गिरफत से आजाद किये नीचे के जानी बढ़ा था लहजा ऐसा था कि मुन्तहा की रूँ तक काब गई सांस बहाल करके वो कामते वजूद के साथ ड्रेसर की जानीब आई आज की शिद्ध पसंदी मुन्तहा को अच्छी तरह बावर करवा चुकी थी कि मुन्तहा सुल्टान गाजान सिद्धी के से कभी भी जीत नहीं पाएगी आज का इस सफर खामुशी में कटा था एंटरंस से अंदर आते ही उसे सामने ही लाइबा सजी सौरी नजर आई मुन्तहा की आँखे हरत से खुली सामने हाशी रेली हंदानी अपने पहलों में अपनी बीवी के साथ मौजूद था मुन्तहा की आँखों में हैरत पल भर के लिए थी अपने हवास आज वो काबू कर चुकी थी आज भी बे साखता इसने गाजान की बाजू को मजबूती से धामा था बीवी रिलेक्स अदम दर कदम आपके साथ हो पल भर में उसे अपनी साथ का हिसास दे कर इसने मौन्तहा को हिम्मत फराहम कर दी थी गाजान के अलफाज में इस हद तक यकीनी थी कि कुछ देर पहले रोईय का शायबा तक ना था मौन्तहा को बेहसाखता सुकून का एहसास हुआ बीवी ये पार्टी आपकी फ्रेंड लाइबा की जानिब से है आपकी खौइश थी कि मैं लाइबा की ओफर मान लू इसका जवाब आपको कुछ देर में मिल जाएगा रंग वोबू की महफिल अपनी उरूच पर थी लेकिन गाजान सिद्धिकी को इस पास से कोई गर्ज नहीं थी लाइबा तेजी से आगे आई थी और एक नजर गाजान पर डाल कर मुन्तहा के गले लगी गाजान इसके खमार जदा आँखों की शैतानी भलवर में जान चुका था वेल्कम मिसेस गाजान लबो पर मुस्कुरहाट सजाए तोनों को अंदर लाई थी जवेलिया का हाथ थामे हाशिर अली भी आगे बढ़ा जवेलिया का हाथ महस मुन्तहा के चहरे का रदेमल जानने के लिए था मुन्तहा की सांस थमी थी लेकिन चहरे पर सरदमोरी थी अंदर की हालत चहरे के बरक्स थी हेलो मिस्टर काजान हाथ आगे बढ़ा कर इसने सलाम करने में पहल की लबो पर मस्कुरहाट और आँखों में तनफुर सजाए हाशिर ने अपना हाथ मुंता की जानी बढ़ाया मुंता ने एक नज़र सामने देखर मुंसे सलाम किया हाशिर को उमीद नहीं थी कि मुंता सुल्तान इतनी दिलेरी का मज़ारा करेगी हाशिर का हाथ पहलो में गिरा मुंता सुल्तान की नजर तो सामने थी लेकिन आँखों में शनासाई की रमग भी बाकी नहीं थी जविरिया ने भी अपने हाथ आगे बढ़ाया जिसे मुंता ने हलका सा थाम कर छोड़ा इस लड़के से हाथ मिलाते वे कोई एहसास मुंता में मुझूदी नहीं था हाशिर को मुंता का रवया हैरान कर रहा था सबकुछ उमीद के बरक्स था डरी सहमी मुंता की बचाएं आज निडर और अजनभी मुंता सुल्तान सामने थी और यही चीज़ हाशिर को तैश दिला रही थी लेडिस एंड जेंटलमेन प्लीज वेलकम मिस्टर एंड मिसेस गाज़ान एकदम हॉल में लाइबा खान की आवाज गुंजी थी आज की ये शाम मिस्टर गाज़ान के नाम फैमिली फ्रेंड होने के साथ-साथ ये अब हमारे बिजनिस पार्टनर भी बनने वाले है स्टेज़ पर आने का शारा देकर इसने गाज़ान सिद्धी की जानी देखा गाज़ान के ठहरे पर मस्कुराहट नमुदार ही बीवी जस्ट वेट मैं भी आता हूँ मुंताह का हाथ थोड़ा सा दबा कर वो स्टेज़ के जानी बढ़ा अब्तिदाए कलमात अदा करने के बाग वो मुद्दे की बात पर आया मिस्लाइबा आपका बहुत बहुत शुकरिया आपने ये शाम मेरे नाम की और शाम को मेरे और मेरी मिस्स के लिए शानदार भी बनाया बिजन्स डिल का तो अभी मैंने कुछ नहीं कह सकता लेकि क्योंके महनत तल्ब काम अपने बल बूते पर ही अच्छा होता है फिलहाल बिजन्स डिल को एक जानी रखकर हम ये शाम इंजॉय करते है होप सो कि मिस्स एलके आप माइंड नहीं करेगी एक नजर इसने मुन्तहा की जानी डाली और दूसरी नजर लाइबा पर डाल कर उस सामने मतवज़ हुआ लाइबा के सरपर जैसे धहमाका हुआ था अपनी सोच के बरक्स जवाब सुनकर लाइबा का टेहरा धुआ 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 हो चुका था रंग तो हाशिर का भी फक हुआ था अपनी सारी प्लानी इसे डूपती नजर आ रही थी इस स्टेज से उतर कर वो वापस मुन्तहा की जानी बाया था मेरा जवाब आप जान चुकी होगी अमीद करता हूँ कि आप दोबारा जिद नहीं करेगी स्टारिस्तगी से कहकर इसने मुन्तहा सिल्टान को अपना फैसला सुना दिया था बिजनेस सरकल में मौजूद एक शक्स के साथ उन बातों में मसरूफ था जब वेटर इस पर जूस गिरा कर गाजान ने एकदम अतना हाच जटक कर कोट को ज़डा था वेटर ने बेसाफता माजूद की गाजान सिद्धी की कुछ बोली नहीं पाया तुम्हें नजर नहीं आता देखकर काम नहीं कर सकते वेटर को सुना कर वेटर को गाजान के जाने बुड़ा मिस्टर गाजान आप पॉश्रूम में जाकर साफ कर ले सर अजबात में हिला कर वे उपर के जाने बढ़ा मुन्हा से बातों में मसरूफ लावा ने हाशिर के जाने देखा पल भर में इशारों का तबादला हुआ था मुन्तहा मैं अभी आती हूँ शायर मिस्टर जलाल मुझे बुला रहे हैं मुन्तहा से माज़ो दुरत करके वो भी उपर की चानी बढ़ी बहुत ही बेशरम लड़की हूँ मुन्तहा सुल्तान उपस मुन्तहा गाजान सिद्धी की चैरे पर तनफुर सजाए अपने गलीज अलफास का जहर इसने मुन्तहा सुल्तान पर फिंका था अपनी पीछे हाशिर के आवास सुनकर मुन्तहा की सांस हलक में अटकी मुझे तो लगा था कि शरम से ढूब मरोगी लेकिन तुम तो इतनी ढीट निकली के मौत तो दूर की बाद चंद साल मेरे छोड़ने का गम भी ना मना सकी तमस्करी तमस्करता हाशिर के लहजे में जो मुन्तहा की इज़त नामूस का पर खच्चे उड़ा गया था मुन्तहा का चेरा लठे की माने सफेद पढ़ रहा था गाजान नड़ा ने कहां चला किया था हाशिर का सामना करने के इसमें हिम्मत बाकी नहीं थी अभी तो वो जिन्दगी चीने ही लगी थी क्यों फिर से सामने लौट आया था मुन्तहा ने इदहुदर नजर दोड़ाई लेकिन इस वक्त वो तरह अर अकेली थी इदहुदर मत देखो लौट कर तुम्हारा आशिक इदह ही आएगा एक और जहर में जुबा बुझा तीर हाशिर ने मुन्तहा की जानी बच्छाला याद है तुमने कहा था कि जिस दिन हाशिर अली सामने आया मौत को गले लगा लूँगी तो कहा अगई कसम तुम तो जिन्दा हो बेशर्मों की तरह सच समर कर मेरे सामने मौजूद हो महस बहलावा था ना इतना तो मुझे अंदाज़ा था चादी तो तुमने करनी ही थी का लेकिन कमस कम इस शक्स से तो कर लेती जिस पर तुम्हारी वज़े से लजाम लगाया अशर को उमीद पर छोड़कर एक मोटी आसामी ओप्स खुबसरत मर्द फसालिया इतनी बेगरत कब से हो गई मुझा का दिल चाहरा Τा क्ये जमीद फटे अर्समे समाच जाए इतना गिर गया था कि मुझा सुल्टान को गाली ही दे डाली क्या वो शक्स इस रद तक जलील था क्या चाहता था वो मुझा सुल्टान मुझाvens सुल्टान अज तक जानी नहीं पाई थी मारमाजी बेशर्मों की तरह सामने आख़ड़ा होता था। लगता है काफी गहरी महबत है तुम दोनों में तब ही इतना सच समर कर बेशर्मों की तरह खड़ी हो। मुंतहा की नजर बेसाखता दूर खड़ी जवेरिया पर गई जो मरून शॉर्ट फ्रॉक के साथ कैपरी पह जो हाशर अली ने आज भी वो खटम कर दिया था। अब भी देखो मुंतहा सुल्तान मुझे तुम्हारी आँखों में नदामत नजर नहीं आती इतनी डीट कैसे हो गई मुंतहा हाशर का अंदात तनक्वों से भरपूर था और नजर ऐसी थी कि जैसे सामने किसी हकीर और ग के टगेरी की लड़की हो आंसो की लड़ी गालों पर बही थी दिल चाहा यहां से भाग कर किसी कोई में छलांग लगा ले क्योंकि ये शक्स इसकी जिन्दगी में वापस आया था क्यों इस शक्स के दिल में रहन नहीं था क्यों इस शक्स को मुंतहा सुल्तान से इतनी नफ हाशिर पर डाल कर वो पीछे की जानिब खिसकी थी अपने ख्यालों में अमली जामा बनाते वहां के रगड़ती, वहां से बाहर की जानिब बड़ी थी दिल में यही रादा था कि आज वो इस दुनिया से हमेशा के लिए चली जाएगी खुद को ऐसी दुनिया में पना कर लेंगी जहां कोई नफ़त के नाम पर हाशिर और महबत की मिसाल पर गासान होगा हाशिर की शरर निगाहें मुन्तहा पर ही तिकी थी, तेज कदमों से बाहर के जानी बड़ी थी मुन्तहा रुक तो गई थी, लेकिन बुरी नहीं थी आसू थे के रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे हाशिर के लवज जैसे दिमाग में गोंच रहे थे मुन्तहा की दिमाग की रगे अपना काम चोड़ रही थी क्या हुआ है, ऐसे क्यों भाग रही हो मैं जस्ट ये साफ करने ही गया था और आप मेरे बिना इतनी बेजार हुई कि यहां से जाने का ही सोच लिया गाजान इसके पीछे आया था गाजान इसके सामने आया था दीवी, क्या हुआ है? गाजान की जुबान रुकी थी मुन्तहां के आँखों में आँसू देखकर गुस्ता शिद्दत से उबरा था क्या कहा था मैंने? लहजे में यकलक सक्ती आई कि मेरी मौजूद्गी में ये आँसू नहीं बहने चाहिए एक एक लफ़ पर जोड़ देता इसने मुन्तहां के दोनों गाल अपनी पोरों से रगड़े थे क्यों रो रही है? मुझे जान सकता हूँ लहजे में सक्ती अपी बरकरार थी मुझे यहां से जाना है सर जुकाए जुकाम सद्धा आवाज में इसने इलतजा की किसे ने कुछ कहा है गाजान की मिकनादी सी नजरे मुन्तहा पर ही जमी थी गाजान मुझे यहां से जाना है मुन्तहा ने इस मरतबा सक्ती से कहकर आँखे रगड़ी थी गाजान को इसकी हालत किसी अन्होनी का खश्चा जाहर कर रही थी जब तक आंसों खुश्क नहीं होंगे मैं एक कदम भी आगे नहीं बढ़ूँगा मुकाबर शक्स भी लग रहा था कि जित चड़ गई थी गाजान प्लीज एक इलतिजा थी मुन्तहा के लहजे में जो गाजान नजर अंदास नहीं कर पाया चलें कंदे पर बाजू फेलाए मुन्तहा के साथ कदम से कदम मिलाता उहां से निकलता चला गया दूर खड़ा हाशिर अली हमदानी जवेरिय के पहलो में खड़ा अब भी मुन्तहा और गाजान को जाता देख रहा था सीट से टेक लगाए वह आँखें मून गई गाजान भी उसे छेड़ना नहीं चाता था शायद वो इसके जाने से घबराय गई थी बन आँखों के पीछे हाशिर का चहरा था अलफास थे के तेज धार आले की तरह दिल औ दिमाग में घूम रहे थे गाजान वक्तनफ़क्तन मुनतः पर नज़र डाल रहा था अपनी परेशानी में वो मुनतः को मजड़ कुछ कही नहीं पाया था गाड़ी घर के आगे रुकी बेवी वाज थफफ़ा कर इसने मुनतः को मतوج्ज़ किया मुनतः ने धिरे से आँछ खोल कर गाजान की जानिब देखा एक जानिद जानिध से उतर कर वो अंदर बढ़ी रही थी कि गाजान लुड़ खड़ाए गाजान ने आगे बढ़़कर मुनतः बाया को साहरा दिया क्या हुआ आपकी तबुष ठीक है गाजान ने मुंताह की चानी देखा मुंताह ने महसर अजमात में हिलाया गाजान के साथ चलती हूँ अब तक हाशिर के लफजों के जेरे सर थी बेगर, इतनी बेगर कब से हो गई बेशर्मों की तरह सामने खड़ी हो अलफाज आपस में गुद्मुट हो रहे थे मुंताह सुल्तान के कदम लुड़ खुड़ा रहे थे दिमाग की नसे फूल रही थी मजीद लफजों का बोड़ दाग सही नहीं पाया था, पल भर में गाजान की बाहों में जूल गई गाजान अपनी सोच में इस हद तक मगन था कि मुंताह की कफियत को जान ही नहीं पाय था होश तो तबाया, जब वो इसकी बाहों में जूल गई गाजान हवाज बाफता हुआ जल्दी से इसने मुंताह को संभाला और इसके गाल थट थप थपाये बीवी, क्या हुआ, आंके खोले रात का पहर था, इस वक्त तक समरीन बेगम सो चुकी थी गाजान के हाथ पाफ हुए चुके थे मुंताह को जिंजोडता और दिवाना हो रहा था लेकिन मुंताह को शायद खोश आना नामुम्किन था एकदम गाजान ने उसे बाहों में भरा और वापस गाड़ी की जानीब आया पिशली सीट पर उसे लिटा कर इसने गाड़ी भगाई सौ की स्पीट से गाड़ी दोडाते मुंताह को बेसुत देखकर बेचैन हो रहा था गाड़ी को करीबी हॉस्पिटल रोक कर वो तेजी से मुंताक उठाए अंदर आया एमर्जनसी वार्ड में उसे लाकर इसने शोर मचाया था डॉक्टर मेरी वाइफ को होश नहीं आ रहा उसे जल्द जल्द देखे गाजान की बेतावी देखकर डॉक्टर तेजी से आगे बड़ी आप बाहर जाएं हम चेक अप करके आपको बुलाते है मेरे सामने इनका चेक अप करें बाहर वेट नहीं कर सकता गाजान का अंदाज दो टोक था डॉक्टर ने बेबसी से गाजान की जानिक देखा देखें आप डॉक्टर में गह चुका हूँ बाहा नहीं जाओंगा तो नहीं जाओंगा अटर लहचा सुनकर डॉक्टर ने भी जिद छोड़ दी थी और मुंताह को चेक किया था लमा बलमा गाजान को बैसुक्यूनी महसूस हो रही थी नजाने मुंताह की बेहोशी के पीछे क्या वज़े थी इधा से उधा चकर कारता व बेहाल हो रहा था डॉक्टर क्या हुआ इन्हें होश क्यों नहीं आ रहा दो मिनित कुजरे थे के गाजान फिर से बोला डॉक्टर भी इसकी आवास सुनकर चौंकी देखे हमें चेक अप करने दे तिरी कुछ बता सकते है आप चेक कीजिए प्लीस चल्दी कीजिए गाजान का इसरार बढ़ा डॉक्टर अजबात में सरे लाकर मुन्ताह को चेक करने चुकी कुछ देर बाद जो खबर गाजान को सनने को मिली थी यगदम तो इसके होश उड़ा गए थी शे इस प्रेगनेंट अपनी समात पर उसे यकिन नहीं आ रहा था क्या डॉक्टर आप क्या कह रही है खुशी से गाजान सिद्धी की जुबान गुम हुई कुछ देर पहले जो डॉक्टर पर गुस्सा आ रहा था इस वक्त इसके खुशी देशने लाइक थी ओफ माई गॉड मैं बाबा ओफ गाजान की खुशी आज इसके चेहरे से जलक रही थी थैंक्यू डॉक्टर पर इन्ही होश कब आएगा मुन्ता की फिकर गाजान पर दोबारा हावी हुई थी इन्हीं आप सुबा तक घर ले जा सकते हैं ये दर असल किसी बात का स्ट्रेस भी ले रही है आपको इनकी डाइट का और मेडिसिन का अच्छे से खाया रखना होगा डॉक्टर की दाया सुनने के बाद वो मुन्ता के करीब आया जो बैट पर बेहाल सी लेटी थी बेसाफ़ता कासान जुका था और मुन्ता के माहाथे पर महबत बेरा लंस अता किया बीवी मैं बता नहीं सकता आपने मुझे कितनी अजीम खुशी दे दी मैं मैं बाबा बनने हूँगा हाथ ठाम करो साइट पर मौजूद चेर पर बैठा आँखों के कोने में एक नहना सांसू का कत्रा चमका था दिल चाहरा आए सारी खुशिया आपके दामन में धेर कर दू मुंतहा के वेसुद वजूद से अपने तमाम जजबात कहता हो दीवाना हो रहा था बस जल्दी से होश में आ जाए मजीद इंतिजान नहीं हो रहा गाल पर अपनी हाथ के लंग चगाए वो मंतहा की जाद को आज मौतबर कर रहा था हाशिर चले मेरी तब्याट ठीक नहीं है जवरिया हाशिर की जानिवाई जो लायबा से एहम राज और नयास में मसरूफ था जवरिया की पोकार सुनकर उसके जानिव मतवज़ हुआ जो चहरे पर बेजारी सजाय खड़ी थी हाँ चलते हैं हाशिर लायबा से माज़रूत किये जवरिया को लेकर बाहर की जाने बाया जवरिया का सर घूम रहा था लेकिन उसे अपने हवास काबों में रखने थे वन्ना हाशिर को एक मिनिट में हकीकत का इद्राक हो जाता गाड़ी में बैठे ही वो घर के जानी बरवा दमा थे जवरिया के सवाल ने हाशिर के रंख किया हाशिर आप गाजान की वाइब से क्या बात कर रहे थे आप काफी देर से बातों में मजगूल रहे ऐसा लग रहा था कि आप उसे अच्छी तरह जानते है नहीं ऐसा तो कुछ नहीं मुझे वो औरत कुछ अलग लगी थी मैं तो वहाँ जाना चाह रहा था लेकिन शायद खुदी बात करना चाह रही थी हाशिर ने सारा इजजाम मुंतहा पर रखा जवेरिया को बिलकुल भी ऐसी वैसी लड़की नहीं लगी थी लकिन बकौल हाशिर के वो एक चिपको टाइप लड़की थी मजीद जवेरिया कुछ नहीं बोल पाई थी सीट से टेक लगाएं वो आँखी मुन गई ये खबर वो हमदान को जरूर बताने वाली थी सुबा का सुरज पूरी आवोता आप से चमका था आज का इस सुरज रोय जमीन पर मौजूद कुछ इंसानों की जिन्दगी को बदलने वाला था बदल तो काजान की किसमत भी गई थी बदल तो आफाग भी गया था अब जिसका बदलना बाकी था आज उस शक्स की अपने ही जमीर में अदालत लगने वाली थी गाड़ी का रुक आज बे साफता इसने जाने पहचाने रास्तों की जानी मोड़ा गाड़ी को पोच में रोक कर वो अंदर की जानी बढ़ा गाड़ उसे अच्छी तरह पहचानता था राज देड़ साल बाद भी वो से पहचान गया था भारी कदमों के साथ लाम अतना ही सोचों को लिए वो आगे बढ़ रहा था लाउंज के दर्वाजे पर इसने अभी हाथ ही रखा था कि अंदर से आती आवाजों नो इसके कदम रोके शाहना वे तंग आ गई हूं तुम्हारे रोज के ड्रामों से कोई लगा तुम्हें पसंद नहीं आता जब हाशिर मुंता को छोड़ सकता है तो गाजान क्यों नहीं बस एक और वार सब काम तमाम हाथ के शारे से इसने क्रॉस का निशान बनाया अब क्या करने वाली हो तुम्हें एकदम हाशिर के हवास जंजनाये थी ये कौन से वार की शाइना बात कर रही थी और गाजान का नाम शाइना क्यों ले रही थी मॉम फोटोस अब भी मेरे इस प्यारे से मुबायल में मौजूद है कौन से फोटोस की बात कर रही हो तुमा बेगम मतजस्स हुई ओ, मेरी प्यारी मॉम, ये वही फोटोज हैं, जब मैंने हाशिर जैसे बेवकुफ शक्स को भेज़ कर मुंताह को तरलाग दिलवाई थी और अब यही फोटोज काजान के पास पहुचेंगी, और मुंताह का काम तमाम होगा, फिर मैं बनूँगी मिसिस काजान सिद्धी की फ्रेद की मानी धे गया था, और मुंताह के वजुद को पाक और साफ कर गया, हाशिर का दिमाग संसना उठा, मौम बैसे हाशिर कितना बेवकुफ है, आपने मुमानी के बारे मुसे भड़काया, वो फोरण आपकी बात पर इमान ले आया, आपने कहा मुंताह पाक बास नह हाँ है तो वो बेवकुफ लेकिन तुम्हारे एक दम परफेक्ट था, पर क्या किया जाए, वो भी शाधी रजा कर बैठा है, मेरे दिल करता है इसकी बीवी को घर से बाहा निकाल करो, और तुम्हीं इस घर में हीरे की तरह फिट कर दो, मजए सुनने की हाशिर में हिम्मत धाल की आवाज से दर्वाजा कोल कर अंदर दाकिल हुआ, वह पुपु वह, क्या कहने हैं आपके, इतनी गलीज, इतनी गंदी सोच, शाइना और तुबा बेगम हाशिर को अपने सामने देखकर बेसाफता उचले, हाशिर, तो तुम, यहां कैसे, तुबा बेगम की सुबा जो भी, जो भी तुमने सुना, पल भर में न जाने क्या हो चुका था, बस, मजीद मत कहोई कुछ नहीं सुनना पुपू, आपने इतना बड़ा धोका, इतनी गंदी गेम खेली, आपने, खाशिर का हाथ तुबा बेगम की जानिब था, जहरे पकर भी कर्ब था, शाइना ब परकर इसने सजी सोरी चीजों को हाथ से दूर फेंका, काँच के तूटने की आवाज सुनकर शाइना चीखी थी, और तुम, एकदम इसने बाजो से पकर कर शाइना को सामने किया, तुबा बेगम की चीख निकली, हाशिर उसे कुछ मत कहना, चुप, बिलकु चुप, आज म को दहला गया, मैं कुछ नहीं जानती, बोलो, हाशिर धारा था, और उसे काँच की जानी जुकाया, मामी, शाइना चीखी थी, बोलो, पुकार फिर उबरी थी, और जुकाओ मजीद बड़ा था, मैं बोलती हूँ, जैमिया आखों से, काँच को देखती हूँ, बोलती चली गई, लबस दर लबस, इसके गोश्च गजार करती हूँ, हाशिर अलिको पच्ताओं के ऐसी दलदल में धकेल गई थी, के हाशिर का वजूद, इसमें गर्क होता चला गया, इतनी घड़िया हरकत करते हैं, तुम्हारी रूह नहीं कापी, बोलो, हाशिर चिखा, मुझे का प्लैन था, शाइना ने सारा इर्जाम तुबा बेगम पर डाला, पुपू, क्या कहूं मैं आपको, इस हद तक छी, दिल कर रहा है, खुद को ही आग लगा लू, इतनी नफरत कैसे पुपू, हाशिर का लहजा कर्ची-कर्ची था, बरसों का बना मान, ऐसा टुटा कि एक लब्स नहीं, एक भी लब्स नहीं, एक दम शाइना की हाथ से मुबाइल चिनकर्स ने जोर से जमीन पर फेंका, टुकडों में बढ़ते ही, मेमोरी कार्ड बाहर गिरा, जिसे हाशिर ने पल में तोड़ा, आज के बाद, आप और आपकी बेटी, मेरे लिए मर गई, मर दिया, आपने उसका गरूर, दिल कर रहा है इस कांच को, अपने सीने में गुसा लो, लेकिन नहीं, मनना नहीं है, सजा है, हाँ, सजा जेलनी है मुझे, सुर्क अंगारा, आँखोई रगड कर, लोड़ खड़ाते कदमों के संग, वो बाहर के जानी बढ़ा, सोचे लेकिन किसी चीज में कैद होने की वज़े से, वो हिला नहीं बाई, हलकी सी करहा से इसकी आँख खुली, बीवी, क्या हुआ, कहीं दर्द है, मैं डॉक्टर को बलाता हूँ, उसकी करहा सुनकर वो भी हड़ बढ़ाया था, राज से सुबह हो चुकी थी, गाजान, सिद्ध नीद ही, गाजान का सुकून थी, नहीं, मैं ठीक हूँ, लेकिन मैं यहां क्यूं हूँ, कैसे, आप रात बेहोश हो चुकी थी, गाजान ने कहा, इतने में डॉक्टर भी नाक की अंदर आई, गूड मॉर्निंग मिसेस गाजान, मकसूस मस्करहाट के साथ डॉक्टर आगया किया, बेसाफ़ता गाजान, नजर गाजान पर गई, गाजान की लबों पर भी मस्करहाट चमकी थी, और इस मस्करहाट ने शक पर सचकी महर का काम किया, बहुत प्यार करते हैं आपके हजबन आप से, एक मिनिट भी पुरसुकों नहीं रहें, डॉक्टर को भी हलकान कर दि किया का, क्योंकि ये काफी कमजोर भी है, जरूरी हिदायत दे कर वो कमरे से निकली थी, और गाजान मुन्तहा के करीब आया, मुन्तहा ने उटना चाहा, जब गाजान ने फौरण इसको सहारा दे कर उठाया, गाजान ये डॉक्टर, मुन्तहा एकदम रुहासी हुई, तास्र दे, बीवी लबस नहीं बाकी, मेरे पास कि मैं क्या कहूं, बस आप समझ जाएं, कि आज गाजान सिद्धी की को अपनी बीवी से इंतहाए इश्क हो चुका है, माथे पर लब रखकर इसने मुन्तहा को इसका खास मुकाम बताया था, मुन्तहा के हवास इसके साथ न नहीं थे, आएं चलते हैं, मौम वेट कर रही होगी, रात इंको इतला ही नहीं दे पाया, सारा दिये, इसने मुन्तहा को सीदा खड़ा किया, हाई इस देकर गाजान सोट में डुबा, मुन्तहा भी जैसे इसकी सोच पड़ी, वो वीलचेर, प्लीस, मुन्तहा इसकी बेवा इसकी साम देकर मारिया बेसाखता मस्कुराई थी, लेकिन इर्दगिर्द देखना भी उसने जरूरी समझा, आफाक इस वक्त कमरे में मौजूद नहीं था, फौरान से पहले इसने कॉल रिस्यू की, भाई, आप कैसे हैं, खुशी से अलफास निकलना नामुम्किन थी, तक बदिल हो चुका था, किसने दोबारा आगाचान के सामने जाने की भी हमत नहीं की थी, मारिया इसकी बात करवाना चाहती थी, लेकिन हालात इस वक्त इतने बत्तर थे के चाहकर भी, मारिया अपनी जुबान पर कुफर लगा चुकी थी, इसकी कॉल की बना किसने जाम उसे सबसे दूर कर चुका था, मारिया नहीं, मुझे आने का मत कहो, बस मुंता के खेरियत मुझे दो, ना जाने क्यों, मुझे आज वो बहुत याद आ रही है, एक अलग सी बेचली है, जो रूह में सरायत कर गई है, प्लीज मारिया, अशर की इलतेजा सुनकर मारिया की आँख नम हुई, भाई वो ठीक है, लेकिन आप इससे पहले मज़िद कुछ बोलती, किसी ने इसके कान से फोन खीचा, मारिया अग्दम दहली थी, फोन लेकर आफाक ने अपने कान से लगाया, मारिया बस अम्मी की याद आती है, और कोई खास याद नहीं आता, अशर याद आ रहे हैं तो इन से मिलने क्यों नहीं आते, क्या हाशिर अली बनना चाहते हो, आफाक की आवास सुनकर यगदम इसने कान से ओन हटाया, आफाक भाई, हाँ, हाँ, आफाक बात कर रहा हूं, क्या तुम भी पत्थर दिल बन चुके हो, या फिर हाशिर की तरह सब को अ रिजाम सचा नहीं था, तो तुम क्यों, यहां से चले गए, क्या घरवालों ने तुम पर रिजाम लगाया था, इशक की नियत से देखा था, आज आफाक ने अशर की किलास देने का फैसला किया था, मारिया यक्टुक आफाक को देख रही थी, उसे तो लगा था ना जाने आफाक उसे जलील और खार करे का, लेकिन आफाक के अलफाज इसकी सोच के बरक्स थे, खामुश क्यों हो गए, अशर ने बेसाखता अलब भीचे, प्लीज भाई, मजीद नहीं, क्या मजीद नहीं, तुम्हें वापस आना होगा, ताया और ताया अम्मी को इस वक्त तुम् दगी में खुश है, इसके लिए तुम खुद को मुझरी मत समझो, और सबसे एहम बात, अब तो तुम मामू बनने वाले हो, अब तो तुम्हें जल्दी लोट आना चाहिए, आखरी बात इसने शरारत आमेश लहजे में कहकर, मारिया को सर्पटाने पर मजबूर किया, सुर अब उसे धमकी समझो, फिर और, तुमने जल्द जल्द लोटना है, जी भाई, मैं बहुत जल्द, बहुत जल्द, हाँ, जल्दी आउंगा, आफाक की इसकी खुशी से भरपूर आवास सुनकर, मस्कुराया था, चन्द बातों के बाद इसने फोन रख़ा, और मारे के जान नहीं, जानता हूं मारिया के पूरा एक साथ अजनिवियत बर्दियाश्ट की है, और अतिबार आहिस्ता आहिस्ता ही आएगा, लेकिन अगर ये कौल एक साल पहले भी आती तब भी, मैं अशर को आने पर इसरार करता, क्योंकि इस सब में उसका कोई कसूर नहीं था, आफाक आप बहुत अच्छे है, बेसाथ का मारिया आफाक के बाजो के साथ लगी, मैं अपने रब का जितना शुकर अदा करू कम है, जिसने मुझे आप जैसा शोहर दिया, अगर इतना अच्छा लगता हूं तो अच्छे होने की तारिफ भी अच्छी तरह किया करो, एक दम उसे सामने की सीने में भेचा, ऐसे तारिफ करते हैं ना, बस मुझे इधार कर दिया, सरगोशियाना अंदास में कहकर इसने कान पर लब रखकर मारिया को समिटने पर मजबूर कर दिया, सीने पर सर रखके, वो अपनी खुश्बख किसमती पर रश्क कर रही थी, साहरा दियो मु गाजान पर पड़ी, वो तेजी से उठकर गाजान की चानिप आया, भाई, आप कहां थे, करडाच से आपको फोन ट्राई कर रहा था, एटलिस्ट कॉल तो पिक करते, क्या हुआ है, आप ठीक है ना, मुंताह को नजर अंदास कि, इसने बेताबना गाजान से पुछा, पाजी वो टेक लगा गई, मौम इधर आए, सम्रीन बेगम का हाथ पकर कर, वो इनी मुंताह के रूबरो लाया, आ जाओ हूंदान, बैट जाओ, मैं ठीक हूँ, मौम मेरा मुबाइल आफ हो गया था, रात अचानक, मुंताह की तब्यत खराब हुई तो मैं उसे हॉस्पिर ले गया, कॉल करने की फुरसत नहीं थी, इसने अभी वापस आया हूं, और आपके सामने सही सलामत हो, क्या हुआ बेटा, काजान पर तीखी नज़र डाले, वो मौन्ताह की जानिपाई, जो शर्माई घबराई, नजरे चुका गई, क्या हुआ है, काजान, मौन्ताह हमदान करंग फक हुआ, हमेशा की तरह, ये खबर भी उसे नागावार गुजरी, बहुत बहुत मुबारक हो, मैं बता नहीं सकती, मिरे बच्चों, आज आप दोनों ने मुझे कितनी बड़ी खुशी दे दी है, बे साखता उन्होंने मुन्ताह का माथा चुमा, मुबारक ह भाई, हमदान ने भी गोया, मुर्वत निभाई, गाजान मुन्ताह को उपर ले जाओ, मैं जरा सदके का कह कराती हूं, हरहां मुन्ताह के लिए कुछ खाने को भी बिजवाती हूं, खुशे से समरीन बेगम के हवास सल्ब हो चुके थे, गाजान महेश इनको की तरह लग रहे थे, दिमाग में जھकर चल रहे थे, और हाशीर अली की नदामत बढ़ती जा रही थी, तलाग देता, मेरे भाई के साथ, तफ है, आप छूट बोड रहे हैं, नहीं हाशीर, ये सच नहीं है, आवाजे गुडमुड हो रही थी, अलफास थे के नागों की त रहे थे, गाड़ी की स्पिट बढ़ती जा रही थी, कि एकदम अलफास का जहर इतना बड़ा था, एकदम हाशीर ने अपने बालों को नोचा, नहीं, नहीं, ये नहीं, हाशीर अली एकदम चीखा, और जोर से हाथ स्ट्रिंग पर मारे थे, गाड़ी एक चीख के साथ करता रहा, एक भी वज़े सची नहीं थी, आह, ये मैंने क्या किया, रोता कुलाता हाशीर अली हंदानी, तबाही के शायद आखरी दहाने पर था, लेकिन नहीं, अभी हाशीर अली की माफी नहीं, बलकि अभी तो मकाफाते अमल का वक्त था, जो बोया था, वो तो काटना ह नहीं था, मैं कहा जाओं, कहां, एक दम गाड़ी से बाहर निकल कर मजीद उचा उचा चीखा था, चीख करना, ना जाने वो कौन सी खौलन अपने अंदर से निकालना चाह रहा था, या आत्मान की जानिद देखता, वाच पूरे एक साल बाद रब को पुकार बैठा था, वो रब तो अपने गुनाहकार बंदे के भी एक पुकार का मुंतिजर होता है, हाशिर की पुकार कैसे नह सुनता, लेकिन अभी मुंतिहान अज़ित का सामना मजीद होना बाकी था, वुनाहों की माफी तो मिल चुकी थी, लेकिन मकाफाते अमल तै होता है, और शायद हाश सारा मंजर वही था, जो एक साल पहले मुंतिहान बुकता था, आज वक्त बदल चुका था, मुंतिहा की जगे हाशिर का वजूद था, मैं क्यूँ, नहीं, देख पाया उसके आंसू, क्या बैर था मुझे उससे, एकदम उठा था, और जोरदार पंच, सामने शीशे पर मार गुसे की ताकत थी या पश्टावा था, शीशा एकदम चिकना चूर हो चुका था, खून तेजी से, बहा और हाशिर की शर्ट को दागदार कर गया, हाथ को देखकर वो बेसाकता हसा था, ये जखम आज मुझे कुछ एहसास नहीं दे रहे, क्योंके ये बहुत कम है मुंता को दिये गए जखमों के आगे, हाथ को इसने दोबारा गाड़ी पर मारा, यगदम खून गाड़ी पर लगा था, अल्लकीर बनाता नीचे की चाने बाया, क्यों, मैंने उसकी एक भी खयात नहीं सुनी, क्योंके मैं, क्यों, क्यों मैंने ऐसा किया, हाथ को बार बार गारी प कर मारता, वो हीजानी अंतकैफित का शिकार हो रहा था, सीखता चिलाता, वो आज शायद अपनी गुनाहों को सामने देख रहा था, जो महज इसको देखकर मुस्कुरा रहे थे, बेसुद, बैठे वो आज समीर के अदालत में खड़ा था, रात का पहल शुरू हो चुका थ हर बार नाकामी को सामना होता है, जितना मैं उसे भाई से दूर करना च्छाता हूँ, इतना वो भाई के करीब आती जा रही है, क्यों मैं कुछ नहीं कर पा रहा, अब तो मैं उसे दूसरे तरीके से भी डराने धंकाने से लगा, लेकिन इस पर किसी बात का असर नहीं होता, सिगरेट ने सुलगाए, वो जवेरिया के पहलों में दरास था, जवेरिया आज फिर हमदान के फ्लेट पर मौजूद थी, हमदान अब मैं तुम्हें इस बारे में कोई राए नहीं दूँगी, फिछली तजलीर मैं अब तक नहीं बूल पाई, नरोठे पन से कहती, वो हमदान मुझे कुछ नहीं कहना, जवेरिया ने बेन्याजी बढ़ती, ओके, ओके, मत कहो, लेकिन अपने आशिक से बेन्याजी मत बढ़तो, वन्ना ये दिवाना नगर नगर सर पटकता मिलेगा, हमदान ने मुबालगा आराई की हद की, ड्रामे बास, जवेरिया ने सर रुखी दिखाना मुनासिब नहीं समझा, हूँ मुझे याद आया, कल पार्टी में तुम्हारी भावी हाशिर के साथ काफी बाते कर रही थी, इसने पार्टी की तमाम रुदाद हमदान की गोश गसार की, हमदान इसकी रुदाद सुनकर सोच में डुबा, मुंतार हाशिर हमदानी आज, आज कल ना जाने, दोबारा किन फिजाओं में रहने लगा था, कई बार फोन ट्राय करने के बाद भी, जब इससे कॉंटेक्ट ना हुपया तो मुबाइल पटकती, बैट पर दराज हो चुकी थी, करीबन सुबा के चार बज़े इसके मुबाइल पर घंटी आखे मसलती, इसने फोन कान से लगाया, जहां एक नई खबर इसकी मुंतजर थी, आपके हस्बेंट का अक्सिडन हो चुका है, सिटी हॉस्पिटल में है, आप फॉरण से पहले यहां पहुचे, चवेडिया के चहरे पर बेजारी आई, एक नए ड्रामे की शुवात हो चु बार मुंतभा के घर में मौजूद थे, खुशकप्यों के दोरान ही दोपहर का लंच किया गया, गाजान का इसकी फैमिली को मान इजज़त देना, मुंतभा सुल्तान की दिल में इसकी इज़त और रुबा मजीद बढ़ा गया, मैं जानती थी, मुंतभा को अल्ला पाक ने तुमारे ने कुछ अच्छा फैसला किया है, और देखो, आज अल्ला पाक ने तुम्हें इतनी बड़ी खुशी से नवाजा है, जूबिया बेगम की खुशियाद छुपाए नहीं चुप रही थी, नक्सक्सी तयार, मुंतभा सुल्तान में नजर ठुका गई, अम्मी मैं क कुछ बताना चाती हूँ, मुंतभा ने आखिकार जूबिया बेगम को सच बताने का फैसला किया, क्या हुआ, सब ठीक है, गाजान ने तो कुछ एकदम मुंतभा जूबिया बेगम के गले लगी, जूबिया बेगम का दिल दहला, कल से वो गम अपने दिन में छुपाए बै पार्टिम हुई मुलाकात का हाल, इसने जूबिया बेगम के गोश्क उसार करा, जूबिया बेगम की आखिकार बी नम हुई, ना जाने वो शक्स, मुंतभा से अब क्या चाता था, तुम परिशान मत हो, मैं आगजान से इस बारे में बात करूंगी, बिलकुल भी परिशान नहीं होना, दोनों हातों से उसके गाल साफ करके नोंने मुंतभा की इमत बनाई, अमी मैं गाजान को सब बताना चाहती हूँ, मैं मजीद उनसे कुछ नहीं चुपाऊंगी, बेशक, उसका जो भी नतीजा निकले, मैं बोश तले तब कर नहीं रह सकती, मैं दम मुंतभा न मुझे सुकून में नहीं मिलता, अमी मैं क्या करो, मुंतभा तुझे मेरी कसम, मेरे बच्चे मत करना ऐसा, अमी प्लीज, बेवसी इंतहा पर थी, जूबिया बेगम के जुड़े हाथ देखकर मुंतभा खामोश रह गई, आज फिर मां के जुड़े हाथ मुंतभा की बन कर गए थे, चलो आओ, सब हमारा इंतजार कर रहे हैं, कुछ देर बाद मुंतभा को नॉर्मल किये, और बाहर की जानी बड़ी, जहां सब खुशगप्यों में मसरूफ थे, आज तो काफी खुश है, मुंतभा को आइने के सामने खड़ा देखकर गाजान पी इसके सामने खड रखा था, आज का खुशगवार दिन मुंतभा के चहरे पर भी खुशी लाया था, जो आज पहली बार इसके चहरे से वाज़ी भी हो रही थी, दूद, गाजान ने दूद का गिलास आगे बढ़ाया, रख दें, अभी पी लेती हूँ, मुंतभा ने बहाना तराशा, नो ब मकश में थी, जी गाजान की जान, गाजान का खुमार आलूद लहटा, मुंतभा की जान हलकान कर गया, मैं आप से कुछ कहना चाती हूँ, हाँ, बोले, मैं सुन रहा हूँ, बालों में इमलिया चलाते हो, उसे ये बैट पर दराश हुआ, मुंतभा ने घरा सांस लिए, एकदम गाजान का हाथ थमा, और मुंतभा की सांस वो गया, थम सी गई, गाजान में जानती हूँ, कि आप मेरी बात को किस अंदाज में समझेंगे, हम्दान का रवया बहुत अलग है, उसका हर वक मजाक मस्ती मुझे पसंद नहीं है, वो आपका भाई है, और मेरे लिए भ भाईयों जैसा है, लेकिन वो अक्सर अवकाद बहुत और ओवर मजाक कर जाता है, आप प्लीज मुझे गलत मत समझेगा, मुंतभा ने ढखे चुपे लबजों में आखिक कही दिया था, गाजान का हाथ थमार मुंतभा की भी गोया सांस अठकी थी, बस इतनी से परेशानी गाजान की आवा सुनकर मुंतभा चौंकी, भी मैं आपकी बात को क्यों गलत मानों में लूँगा, हम दोनों का रिष्टा ऐसा है, जिसमें एतिबार सबसे पहले है, और बाकी सब चीजें बाद में, और इधर मेरी जानिद देखें, थोड़ी सी पकड़ कर इसनी मुंतभा कर रुप, इतनी जानिब किया, इतिबार का लब सुनकर बेसाफता, मुंतभा की पलके लर्जी, क्या मैं आपको कोई दक्याच सुनो सी मर्ड लगता हूं, या कोई जाहिल, जो जरा-जरा सी बात पर पीटने लग जाए, मुंतभा का सरनफी में हिला, आप पर खुद से उन्जा दूंगा, वो और तबियत का है, मस्ती मजाक आदतन करता है, बच्चो जैसा है मेरे लिए, मुंतभा ने अजबात में सर लाया, काजान का जबाब सुनकर मजीद इसके बारे में नहीं बोली थी, हकीकत सिर्फ वही जानती थी कि वो शक्स कैसा है, लेकिन वो हकीकत बता कर दोनों भाईयों में फूट नहीं डलवा सकती थी, छोटी छोटी बात पर आपने बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, वरना फेस पर लाइन आ जाएगी, फिर आप पूरी लगेगी, और फिर बेबी भी, मुंतभा ने एकदम इसके होटों पर हाथ रखकर बाकी मान बालों में उमलिया चलाते हूं हमदान से बात करने का सोच रहा था, लेकिन शायद गाजान सिद्धिकी को बात करने से पहले ही, ये मनजर खुद देखने को मिलने वाला था, डॉक्टर, इन्हें कब तक होश आ जाएगा, बेजार अंदाज में डॉक्टर से अस्तफसार कर नहीं है, लेकिन हाथ छदी जखनी है, कांच के टुकड़े अंदर तक गए है, कुछ दिर शायद वो अपने हाथ का इस्तिमाल ना कर पाए, एक नहीं मुसीबत कर ले डाल कर डॉक्टर जा चुका था, कुछ सोचकर इसने हमदान का नंबर डाइल किया, वो जो गहरी नीन म करो, शायद वो आजाए, नजाने का इसी माबाप फिजो अपने बच्चों की खबर नहीं रख पाते, जवे या इसके अलफास सुनकर चौंगी, अपनी जिन्दगी में वो इस हद तक गर्ग थी कि कभी हाशिर के बारे में जान ही नहीं पाई, हमदान मुझे नहीं पता, बस एक बार किसी काओं में गया था, फिर नहीं गये, वाट, तुम इसकी फैमिली को नहीं जानती, अन्बलिवेबल, खेर, जो भी है, तुम्हारा मामला है, तुम खुद भुखतो, अब प्लीज, मुझे डिस्टरब मत करो, आर्ट में बिलकुल भी नहीं आऊंगा, क्यों वो फॉरन डॉक्टर के पिछे भागी, जो अपने कैबिन की तरफ जा रहा था, येस, डॉक्टर आपने मुझे फोन कैसे किया, मतलब मेरा नंबर कैसे मिला आपको, डॉक्टर ने हैरा से जवेलिया की जानिम देखा, जवेलिया उसकी नजरों से सट पटाई, आपके रानी भाई, हाचिर का सामान लेकर इसने इसके फोन को आउन किया था, लेकिन इस पर लगा पासवर्ट, जवेलिया को शदीद गुस्से से दोचार कर गया, इतनी बे अतेबारी इस शक्स की हद ही हो गई, फोन लेकर उस साइड पर बांजूर बेंट पर बैट गई, को मैं आकर अपनी ड्यूटी निभाऊंगा, रहां, आज से ये सी ओफ करने वाली जिम्मेदारी खत्म, कल से उपर ही अच्छे से सी ओफ कर दीजेगा, गंबीर अंदाज में कहकर वो पीछे हटा, हौंग बनी, मुंताह इसकी हिदाया सुन रही थी, आज बहुत जित के बा गाजान को याद कर लिजेगा, आपकी तवित यकदम फ्रेश हो जाएगी, गाजान का शरारत आमेज लहजा सुनकर मुंताह यक टक उसे देखे गई, अपने अंदर होती नई तबदिले ने मुंताह पर काफी अच्छा असर डाला था, दूर्य वेगम से दिल का बोच, हलक करके, अब वो कुछ पुरसुकून थी, तब ही हर चीज़ खुशगवार लग रही थी, गाजान की बाते भी, आज मुंताह को खुशगवार लग रही थी, क्या हुआ बेवी, किन सोचों में डूब गई, कुछ नहीं, मुंताह एकदम होश में आई, लगता है, आप ये चा किलाल रखिये का अपना, मामूल की तरह माते पर होसा दे कर, वो आफिस के लिए रवाना हुआ, हाशिर को सहारा दिये, वो कमरे में लाई, दो दिन गुज़र चुके थे, तब ये काफी हद तक संबल चुकी थी, लेकिन शायद दिर्वा दिमाग अब भी तकलीफ में डख रहता था, अपनी अना और जित में वो जवेदिया के साथ भी नाइनसाफी कर चुका था, इस बात का मलाल भी उचागित हो चुका था, यहां लेटे, मैं आपके लिए सूप बना लाती हूं, अस बात मुसरी लाकर वो बैट से टेक लगा गया, दो दिन में, वो इस अजिय गलतियों में वो इस हद तक आगी आज चुका था, कि वापसी का कोई रास्ता, बाव की नहीं बचा था, किचन में खड़ी, वो अपनी लेट चाय बना रही थी, बुआ अम्मा की तविए ठीक नहीं थी, जिसकी वज़े से आज वो अपनी एनेक्सी में थी, गाज़ान के आफिस में होने की वज़े से वो आज किचन में मौजूद थी, चाय का पानी रखे वो गाज़ान को ही सोच रही थी, जब दर्वाजे पर हुई, सलसराहट में मुंतहा की तवज़े की जी, एकदम वो मुड़ी, दर्वाजे पर हमदान ही मौजूद था, मुंतहा का हलक एक इसे इसने चाय का अपन उडेली और बाहर के जानी बड़ी, लेकिन वो दर्वाजे में ही इस्तादा था, हमदान रास्ता दो मुझे, मुंतहा ने नजरे जुकाय कहा, हदेलिया बेसाफता पसीने से भीकी, और अगर ना जानी दूर तो घर्दन टेड़ी किये, इसने मुं पाती, हमदान, मैं तुम्हारे भाई को तुम्हारी शिकायत लगाऊंगी, जाने दो मुझे, मुंतहा सकती से बोली, तो जाए ना भाबी जी, मैंने तो आपको नहीं रोका, एकदम वो आगे बढ़ा, मुंतहा के कदम पीछे की जाने खिसके, मुंतहा ने फौरा एक हाद स हंदे पर डुपट्टा दूरूस किया, इसकी बोलती नजरे मुंतहा को अंदे के खौफ में उबतला कर रही थी, हमदान के कदम मजीद आगे खिसके, हमदान, जाने दो मुझे, मुंतहा की गिरफ्त डुपट्टे पर सخت हुई, हमदान, मैं ये चाय तुम्हारे उपर गिर दूँगी, इससे बहतर हधियार मुंतहा के पास कोई नहीं था, हमदान का करिका बेसाखता था, भाबी क्या चाय को अपना हधियार बनाएंगी, उसे मेरे उपर फेकने के बज़ाए अपने हाथ से पिला दे, तो इससे मजीद और, मजेदार मश्रूप रोय जमीन पर नही इससे पहले वो पीछे मुड़कर हमदान को कुछ कह थी, फिज़ा में गाजान की चिंगारती आवाज मुझी, मुंतहा यफलक कापी और हमदान का रंग पक हुआ, इसने फौरान मुंतहा का डुपट्टा छोड़ा, गाजान के आने की, उसे बिलकुल भी तौका नहीं थी गाजान के चहरे पर सख्त पध्रीले तासुरात मुमाया थे, भाई आप, मुंतहा की नजर भी सामने गैज़ो गजब का शिकार बने गाजान पर ही थी, हवास इससर तक सलब हो गए थे कि, इसके कदम भी थम चुके थे, आप यहां क्या कर रही है, गाजान की भारी और इंकार कर दिया, हम्दान ने बहाना घड़ा, शट अप, सर्द नजर मुंतहा पर डाले से उची आवास में हम्दान को चुक करवाया, हम्दान भी उसका लहजा सुनकर तफक्र में मुबतला हुआ था, जब आपको मैंने कहा था, क्या आप किचन में नहीं आएगी, तो आगे बढ़कर इसने मुंतहा के हाथ से मवट दूर उच्छा ली, कब तूटने की आवास और मुंतहा की चीक एकटी गुंजी थी, अपने कमरे में जाईए, बिना मुंतहा के हाल की परवा किये, बिना इसके जानिब देखे, इसने उसे कमरे में जाने का हुकम दिया, जी, अपने कमरे में जाईए, मुंतहा, इसका नाम लेना गाजान के गुस्से के निशान दही कर गया था, गीरे होते, गालों को रगड़ते, वो आगे बड़ी थी, भाई, मैं भाबी के साथ मजाग कर रहा था, ऐसा कुछ नहीं है, गाजान का भारी हाथ इसकी बोलती बन करव गया, विश्टो का लिहाज इसहत्तर भूल चुके हो तुम, लाल अंगारा आँखों से इसने हमदान को देखा था, जोहरा से मूँ पर हाथ रखे, गाजान को ही देख रहा था, भाई, आप गलत समझ रहे, ऐसा कुछ नहीं है, हमदान ने बात को समाना चाहा, दफा हो जा अपने सर पर हाथ फिरा और रुख मोड़ा, हमदान चले जाओ यहां से, वरना बहुत बुरा हो जाएगा, चल्दी, जाओ, भाई नहीं, जाओ, हमदान सुनाई नहीं देरा, जाओ, गाजान की तैश से भरबूर आवा सुनकर, वो तेज कदमों से उपर की जानी बढ़ ग किया, वो हमदान खुद आया था, मैं सच कह रही हूँ, मैंने उसे नहीं बुलाया, बिना उसकी सुने, वो वाट्रॉप से कपड़े लिया, वाश्रूम के जानी बढ़ गया, दरवाजा जोर से बंग करना, इसके शदीद गुस्से की निशान दही थी, मुंता के रोने में हाँ, माफी मांगूगी, रोती वे वो हजजानी हो रही थी, पंदरह मिन बाद और शावर लेकर रेच सा बाहर आया, अरिशा की नमाद अदा किये, कुछ देर बाद, बिना इसके चानिम देखे, बैट पर दरास हुआ था, मुंता की हिचकी बंदी, गाजान मेंने कुछ न कर, वो नीचे गया, मुंता ने आवाज देकर उसे रोकना चाहा, लेकिन वो अंसुनी कलता, वहां से निकलता चला गया, काफी देर बाद वो दूद का, फिलास और कुछ फ्रूट लेकर वापस आया, समरीन बेगम को अब तक हमदान और काजान के वाके के खबर नहीं हो प वो आपस अपनी कमरे के जानिब आया, जहां मुंता ने किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया था, माते पर टेरिट लिये और बैट पर आया, गाजान जानता था, वो कुछ नहीं खाएगी, फ्लेट से एपल उठाकर इसने मुंता के जानिब किया, जिसे मुंता ने रुक मोर कर दूर किया, खाएगी मुंता, वन्न मुझे जबरदस्ती भी करनी आती है, अपना नाम सुनकर, उसके गुसे का अंदाजा हो चुका था, गाजान मुंसे बेसाफ़ता निकला, ट्रे साइट पर रखकर वो आगया आई, और गाजान का हाथ थामा, गाजान मैंने कुछ नह का इसके पास कोई जवाब नहीं था, जानता हूँ, हमदान ने गलत हरकत की है, उसे जेब नहीं देता कि वो ऐसा मजाग करे, लेकिन आपको कौन कह रहा है, कि मैंने आप पर शक किया, आप बात नहीं कर रहें, और नाराज भी है, मेरी नाराज़गी की परवाहे आपको, क किचन में क्या कर रही थी, बोले, क्या कर रही थी, मैं चाय बनाने गई गई थी, नजर चुका, इसने कहा, बुआ अम्मा की तब्याद छीक नहीं थी, तो मैं, बाकी नोकर मर गए थे, जो आप किचन में गई, अगर आपको कुछ हो जाता तो, तो क्या करता मैं, बोले, पकर कर इसने सकती से कहा, हमदान की हरकत गलत थी, लेकिन आपकी इस से भी ज़्यादा गलत, के मेरी भी परवा किये बिना, आप नीचे किचन में मौजूद थी, क्यों गई नीचे, और मॉम कहा थी, सकती से अटा लहजा, मुन्तहा को इस वक्त बे इंत्या खुबसूरत ल गाएगा, हमदान की हरकत पर इस पर ही शक करेगा, लेकिन इसका रवया और उसकी बाते, सुनकर मुन्तहा सुल्तान आज इसकी मुहबबत के आगे हारी थी, हाँ, आज मुन्तहा सुल्तान हार चुकी थी, बेसाफ़ता हो गाजान के सेने से लगी, फर अपने बाजू इसमत में लिखता था, रोते रोते बेसाफ़ता मुस्कुराए, खाना खा ले, गाजान ने ना रोते पन से कहा, आप खिलाएंगे, सीरने में मुझ छुपा, इसने लाड़ भरे अंदाज में कहा, नहीं, आप खुद खाएंगी, मेरी किसी बात की आपकी नजर में बाजो से पकर कर इसनी मुंता को दूर करना चाहा, लेकिन इसकी पकर शिद्दत इफ्तियार कर गई, आपके हाथ से ही खाना है, तो बारा कहकर इसने रोना शुरू किया, गाजान इसकी चाला की समझा था, अपने बाजो से गिर्द हाईल करके गोया, इसने नाराजगी का बाइकाउट किया, जमीन पर एक जानी सुनसा बैठा, एक ही मनजर को सोच रहा था, गाजान ने इस पर हाथ उठाया था, वो भी इस कल की आई लड़की की वज़े से यही सोच, हमदान को पागर कर रही थी, अपनी गलती का हिसास उसे अब भी नहीं था, इस वक्त भी हो म भाई ने मुझे मारा, मुझे हमदान को मारा, उस मुंता सुल्टान के लिए, उसे मैं छोड़ूंगा नहीं, उसे मैं जान से मार दूंगा, जोती औरत सारा इलजाम मुझ पर लगा दिया, मुंता पर किचण उचालता, वो हिजज्जानी हो रहा था, मुझे यहां नहीं र भाई खुद मुझे मनाने आएंगे, हाँ, अब भाई मुझे मनाएंगे, और इस मुंता को अब मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा, दिमाग में एक शैतानी प्लैन तर्टीब देता, वो बैट पर लेटा था, मुक्तलितर की बाद सोचते सोचते, वो आंके मून गया नाश्टे की टेबल पर आज खिलाफे तौप का खामुशी थी, बुआ, हमदान अभी तक नाश्टे पर क्यों नहीं आया, समरीद बेगम ने बुआ की चानिब देखा, वो हमदान बाबा आज तर्वाजा ही नहीं खोल रहे, दोबारा बुलाने गए थे, पर वो आये ही न नहीं, गाजान आप बुला कर लाओ, उस लड़के की मुझे समझ नहीं आती, मौम वो आज जाएगा, आप नाश्टा करें, गाजान के जवाब पर समरीद बेगम ने अचंबे से गाजान की चानिब देखा, आज मुनता भी नाश्टे पर मौजूद नहीं थी, मुनता भी हमदान की चानिब गई, जो हाथ में सूट के स्थामे, सपार्ट जहर लिए, बाहर की चानिब बढ़ रहा था, समरीद बेगम की आवास पर इसके कदम थमें, लेकिन हो मुड़ा नहीं, हमदान में कुछ फूच रही हूं, इतनी सुबा कहां जा रहे हूं, नाश्टा करो ही अच्छा है, गाजान के जवाब पर समें बेसाफता लब भीजे, गाजान क्या हुआ है, कोई जगड़ा हुआ है, नो माम, ऐसी कोई खास बात नहीं है, सुजाने दे, बहुत आराम परस्ती हो चुकी है, इसका यहां से जाना, और वहां कमपनी को समालना बहतर है, गाजान इतनी अचानक, हंदान अभी इसी जगे जमा था, एक उमीद थी कि गाजान उसे रोके गा, लेकिन इसकी गलत फहमी थी, माम कुछ फैसले अचानक ही होते है, और शायद आप ही कह रही थी कि हंदान के लापरवाईयां बढ़ चुकी है, उसे बिजनिस पर तवर्जे देनी चाहिए, लेकिन समरींद बेगम अभी मुतमेल नहीं हो पाई, माम रिलाक्स, गाजान ने हाथ पर दबाव डाले, उन्हें आँख के इशारे से चुप रहने का कहा, पर बेटा नाश्ता तो कर लो, ऐसे मत जाओ, समरींद बेगम, चेहरे से उठकर हंदान की जाने बाई, नो माम, भूक नहीं है, चेहरे पर जबदसी मुस्कुरायट तारी किये, और मुड़ा, अपना भर्म भी इसने काइम रखना था, बेसाफ्ता, वो समरींद बेगम के गले लगा, और एक नजर गाजान की जानिब डाली, जो नाश्ता करने में ही मजगूल था, हम्दान का द गाजान मुझे बताओ, ऐसा क्या हुआ है, जो हम्दान इतनी जल्दी जा रहा है, समरींद बेगम की अब भी तसली नहीं हो पाई थी, मॉम, कल राट डाटा था, काफे दिन से बिजनेस से हट कर, फाल्तू चीजों की तरफ इसकी तवज्जे थी, पिकर मत करे, जल्दी व वो हलकान हो रही होगी, इसलिए फौरण उपर आया, जहां मुंताह चक्कर काड़ती, बेहाल हो रही थी, बीवी, आपकी तब्या चीक नहीं है, आप है, कि नादानी पर नादानी करती रहती है, वो से लिए बैट पर बैट गया, गाजान, वो हम्दान, मुंताह के अल्द बाज इसका साथ नहीं दे रहे थे, अगर आप, आपने मजीद कुछ कहा, तो मैं भी यहां से चला चाओंगा, फिर होती रहेगा परिशान, गाजान का लहड़ा यगदर सक्त हुआ, जब मैंने आपको इस बारे में कुछ नहीं कहा, तो आप क्यों परिशान हो रही है, नह मैं भी यही चाहती हूं कि उन्हें भनक भी न मिले, मैं जानता हूं था, आपका जवाब यही होगा, खर चलता हूं, अपना ख्याल रखिएगा, शिकायत का मौका नहीं मिलना चाहिए, गोरी से नवाजे, धीरे से इसके गाल थप थप थपाए, तो बाहर के जानी पड़ मुन्ता बेसाखता मुस्कुराई थी, जवेरिया की हाथ से सूप पीता, वो इसके चहरे को एक टक देख रहा था, जिसकी सारी तबज़ें से सूप पिलाने पर थी, दिल में एक मलाल जगा, अपनी अना और जिदमे और चवेरिया को काफी हद तक खुद से दूर कर चुका जवेरिया के जवेरिया से अपनी गल्दियों की माफी मांग ले, उसे मना ले लेकिन ये ख्याल भी एक साथ उबरा था, तो किस किस चीज की माफी मांगे, हाथ उठाकर से जवेरिया को मजीद सूप पिलाने से रोका, और खुद बेसुच से लेटा, जखमों से ज़्याद जवेरिया भी घर से निकल जाती थी, अपनी पुष्ट पर किसी की नजर महसूस करके उमुड़ी और तीकी नजर खान सा पर अमबा पर डाली, क्या मसला है, मेरी तरफ क्या देख रहे हो, खान समथ सट पटाई और बरतनों की जानी मतवज़ ही, बीबी, जी, कुछ नहीं, फालतू लोग नजाने, कहां कहां से उटकर आ जाते हैं, कन फन करती हो किचन से निकल कर लाउंज की जानी पाई, हाशिर की विमार शकल देखने का, इस वक्त इसका कोई मूट नहीं था, मॉबायल से इसने हमदान का नंबर मिलाया, लेकिन आगे से नंबर आउफ का सुनकर वो मज़ीज जुनलाई, और फोन जोर से टेबल पर पटक कर सोफे से टेक लगा गई, लाउज में इस वक्त सब कुछ गप्यों में मसरूफ थे, मारिया जो सब को चाय पेश कर रही थी, एकदम धमी थी, दरवाजे के दर्मियान में अशर अली हमदानी अपनी सहर भाई, आप आ गएं, सीने से लगकर इसकी आवाज में नमी थी, फिर्दोस बेगम भी आज काफी दिन बाद लाउन में मौजूद थी, हाशर की जानी भी थी कि ना जाने, वो किस हाल में होगा, इसलिए आपक इन्हें आज सब के दर्मियान ले आया था, और आज सब का एक पूंची और उसे सीने से लगाया, जलती ममता पर जैसे एकदम ठंड़क पहुंची थी, इतनी देर कौन लगाता है मेरे बच्चे, क्या एक मरतबह भी मेरी याद नहीं आई, बाप का ख्याल नहीं आया, क्यों गय थे, बिना बताए, रोती कुलाती वो अशर की आख भी न नहीं चाहिए, आगा जान की आवास सुनकर अशर बेसाफता मुस्कुराया, पर उनकी कले लगा, देवर साल की तिशनगी मिटा गया, गहरे गम के बाद, आखिकार, खुशिया, आहिस्ता आहिस्ता अपना डेरा जमा रही थी, मारिया, मुंता कैसी है, अशर के सवाल पर मा रहम दिल्ल्ला भाई, बहुत खुश है, ऐसा लगता है, अल्ला ताला ने उसकी किस्मत में एक रोशन सितारा लिखा था, जो से मिल चुका है, इसके तमाम गमों के बदले से एक खालिस इनाम मिला है, जो सबसे अनमौल और कीमती है, जानते हैं, गाजान भाई, हीरा है, ही जरूर मिलना हैं से, यकिनन आपको भी अच्छा लगेगा, अशर को मारिया का जवाब सुनकर यकलक्त सुकून महसूस हुआ, वो पहली शादी की हकीकत जानते हैं, अगला सवा सुनकर मारिया हामोश हुई, नहीं, भाई, मुंताह को चचा जान ने कसम दी थी, कि वो इस हक मुंताह की सारी सिंदगी का मामला है, अशर के माथे पर तेورी नुमाया हुई, भाई समरीन आटी इस हकीकत को जानती है, उन्हें सब पता है, और उन्होंने भी इस हकीकत को चुपाने का कहा है, ये गलत है मारिया, मुंताह की सारी सिंदगी का मामला है, ये हकीकत आखिर करेगा इस बात का अंदाजा भी है भाई इस मामले में मुन्ताह भी खामुश हो चुकी है कुछ दिन पहले मुन्ताह ने बताना चाहा लेकिन चच्ची जानने से खामुश करवा दिया लेकिन भाई अगर यह हकीकत छुपी हुई है तो उसे छुपी ही रहने दे ना जाने तक वेकप क्या मोड ले इसका तो किसी को भी नहीं पता लेकिन अल्लह पाक पर यकीन कामिल होना चाहिए कि जो भी करेगा बहतर करेगा अशर महद हंकारा भर कर रह गया कोई जवाब इसके पास मौजूद नहीं था जो बजले में कह पाता ये क्या है हाशिर ने सामने मौजूद रिपोर्ट की चानिब देखा जो मौजवेरिया ने इसके सामने रखी थी खोल कर देख लिजिए सच पता चल जाएगा जवेदिया का अंदास सपार्ट था दो दिन से इसका रवया उखड़ा उखड़ा था और ये चीज हाशिर बे महसूस कर रहा था इसकी तबियत अब काफी हद तक बहतर थी लेकिन आफिस जाने की हालत अब भी नहीं थी इसने फॉरां डिपोर्ट खोल कर देखा जहां जवेदिया की प्रेगनेंसी की खबर वाज़े लबजों में मौजूद थी हाशिर का रंग एकदम फख हुआ उसे एकदम समझ ही नहीं आए कि वो इस खबर पर क्या इज़ार करें तकदीर शायद वो अकफे अकफे से शौक देना चारही थी और यह साथ दिलाना चारही थी कि वो अपनी जिद में हर खुशी को अपने आप से दूर कर चुका है तो तुम हाँ मैं प्रेगनेंट हूँ जवेरिया कहकर बेसाफता मुड़ी लेकिन हाशिर नसका हाथ थामा हाशिप हाथ छोड़ दे खबर आपको मिल चुकी है मजीद हमदर्दी की जरूरत नहीं चहरे पर इस वक शैतानी चमक थी जवेरिया प्लीस हाथ पर गिरफ्ट अब भी कायन थी क्या हाशिप क्या प्लीस कोई एक भी महबबत की भी रमक आपने मेरे दामन में डाली है बोले क्या मैं इस खबर पर खुश हो जाओ नहीं मुझे ये खबर खुशी नहीं दे रही क्योंकि मैं जानती हूँ जैसे मैं इग्नोर की गई हूँ ऐसे मेरा बच्चा भी किया जाएगा इसलिए मैं पहले ही खुद को इसके लिए तयार कर रही हूँ तांके बाद में कोई पश्तावा ना हो कि आपकी बेरुकी मेरे लिए तकलीफ का बास थी जविया एक आखरी मौका दो सब गम खतम कर दूँगा खुशियों से तुमारा दामन भर दूँगा लेकिन एक मौका नहीं हाशिर अब नहीं मैं सबल चुकी हूँ अब मज़िद मैं कुछ नहीं चाहती हाथ चुड़ा करो तेजी से बाहर की जाने बढ़गी हाशिर कहाद बेसा था पहलों में गिरा था और गिरने से के अंदास मूँ बैट पर बैठा था हर तरफ से मलाल ही मलाल इसको घेरता जा रहा था किस बात की टेंशन दे रही है मौनता का हाथ थामे वो इसके पास ही बठा था कुछ तेर पहले इसे होश आया था और गाजान ने पहला सवार यही किया था नहीं किसी बात की टेंशन नहीं तो फिर आपकी यहालत कैसी हुई मौनता क्या चुपा रही है मुझसे गाजान को मौनता आज कुछ अलग लगी थी गाजान ऐसा कुछ नहीं है शायद सुबा नाच्ता ठीक नहीं किया था इसने ऐसा हुआ मौनता ने महद उसे टालना चाहा हमदान की जाने की टेंशन ली है नहीं गाजान ऐसा कुछ नहीं है प्लीस कुछ दिर सोने दे मौनता का बेजार लेटा सुनकर गाजान की फिकर मज़ीद बड़ी इसका चिल्चड़ा पन चीक चीक कर किसी गहरी हकीकत को जाहर कर रहा था गाजान को इस वक्क खामशी ठीक लगी जानता था फिलहार वो कुछ नहीं कहेगी ठीक है आप रेस्ट करें दीरे से हाथ जहला कर वो सिक्रेट लाइटर लिए बैलकोनी की जानी बढ़ गया मौनता की आंग बेसाखता नम ही अपनी बेरुकी से वो गाजान को नारास कर चुकी थी लकिन हकीकत बता कर वो गाजान को दुख भी नहीं दे सकती थी इस मसीबत से वो खुद निपटने वाली थी मौनता का रवया काफी हत्त चिल्चड़ा हो चुका था और ये गाजान ने भी बहुत महसूस किया था शब और रोज वही महबत भरे थी लेकिन मौनता एक मरतबह फिर बियतिनाई पर उतर आई थी इसका जवाब वो महस हां में ही देती थी इसकी बेरुखी के बाद भी गाजान का रवया हनूत महबत भरा था गाजान के आफिस जाने के बाद दो समरीन बेगम के पास आई चार दिन से कश्मकश मुलजी आज एक नतीजे पर पहुंची थी आखेकार आज इसने फैसला करी लिया क्या हुआ मुन्तहा आपको कुछ चैही मौम मैं एक दिन के लिए घर जाना चाहती हूँ मुन्तहा ने खौरण अपनी अर्जी सामने की जरूर जाओ पर गाजान से पूछ लेती मौम पूछ लिया है जूर बोलते इसकी जुबान लड़ खड़ाई ओके ट्रैवर के साथ ले जाओ ध्यान से जाना दीरे से गाल थप थाप पाए उन्हें मौन्तहा को इजाज़ा दी थी हैंड बैक दियो खुद को एक चादर में कवर किये इसने ड्रैवर को एड्रेस समझा और खुद गारी से टेक लगा गई जानती थी के काफिर इसकी काम है कर रही है अगर काजान को खबर हो जाथी तो नजाने क्या वबाल आता लेकिन अपनी जिंदगी के लिए उसे ये स्टैन लेना ही था जावरिया बीवी के लिए फ्रूट सैलेड और दूद को गिलास जल्दी उपर भीजे हानसमा को उकुम दिये उपर की जानिबाया जहां जावरिया हमेशा कितना फोन में मगल थी दरवाजे पर खड़े होकर स्नेक नज़र जावरिया को देखा गहरा सांथ देकर वह हमत किये आगे बड़ा और जावरिया के हाथ से फोन उचका जावरिया एकदम डर कर उचली हाशिर के इतनी जल्दी आने की उमीद नहीं थी हाशिर आप इतनी जल्दी बेसाफता मुझ से निकला रंग एकदम फक हुआ हाशिर के चहरे पर दिल फरेद मुस्करार चम की अंदर की कैफियत को अंदर ही दबाए अपने रिष्टे को एक मौकर मजीद देना चाहरा था हाशिर मुबाइल दे मुझ रहे एकदम जवेरिय अपनी जगे से उठी थी और नीचे उतर कर हाशिर की हाथ से मुबाइल ठपटना चाहा लेकिन हाशिर कहां तो उच्छा था जवेरिया हलका सा उचली बेसाकता हाशिर ने उसे कमर से पकड़ कर रोका जवेरिया ये क्या हो गया है आराम से अभी गिर जाती लेकिन उसका ध्यान अभी मुबाइल की जानिब था हाशिर मेरे मुबाइल जवेरिया सकती से बोली उसकी हालत के पेशे नजर इसने पौरण मुबाइल इसको दिया था जवेरिया चीनने से अंदाज में मुबाइल लेकर उसे ओफ किये बैट पर फेंका कमर से उसका हाथ अटाना चाहा हाशी के गिरफ्त सक्त होने की वज़े से शायदी मुम्किन नहीं था छोड़े हाशी मेरा दम घुट रहा है जवेरिया ने मज़ाह मत की एकदम हाशी ने उसे छोड़ा मेरी कुर्बत अब तुम्हारे लिए दम घुटने का बास बन चुकी है जिरे से करीब हुए इसने जवेरिया के चहरे की लटो को कान के पीछे उड़ सा जवेरिया ने फौरण इसका हाथ ढटका हाशी ने अब हाथ थामा था क्या माफ़े की कुझाईश जरासी भी नहीं है अंदाज इलते जाया था मुझे नहीं पता हाथ चुडाना चाहा लेकिन हाशीर कलाई अच्छे से जगर चुका था पिर किसे पता है लहजा एकदम गंभीर हुआ जवेरिया के चहरे पर उसे साब बेजारी नजर आ रही थी लेकिन अपनी कोशिश उसे जारी रखनी थी एकदम दोनों के तर्मियान खामोशी में अपना डेरा जमाए था ना जवेरिया ने अपनी कलाई छुडाई थी और ना ही हाशीर की नजर हटी थी गीरे से वो इसके चहरे के चानी जुका था कि दर्वाजे की दस्तक में होश की दुनिया में लापटका जवेरिया फॉरन डुपटा दुरूस किये फासले पर जाकर बैठी और हाशीर ने भी खानसा मा को अंदर आने की इजाज़त दी फूर्ट सेरेट देखकर जवेरिया की एकदर उपकाई आई थी और चहरे पर साब बैजारी थी जानते पुछते वो इस मुसिबत कले तो ले बैठी थी लेकिन अब भुकतना मुश्किल था कोई बहाना नहीं चलेगा चलो आओ यहाँ हाशिर के लहज़े में जवेरिया ने अजनमियत धूनना चाही लेकिन शायर जवेरिया की मा बनने की खबर ने अजनमियत की सारी दिवारे गिरा दी थी यहाँ बैठो हाशिर ने बाजो से थाम कर उसे बैट पर बिठाया और बाउल लिये इसके सामने दरास हुआ और चमच इसके मूँ की जानी बढ़ाई जवेरिया को मूँ खोलते ना देखकर हाशिर के चरे पर मस्कुराहत नमुदार हुई मूँ खोलो लेकिन जवेरिया टस से मस नहीं ही मुझे और भी तरीके आते है मिसिस हाशिर अली हमदानी जवेरिया की मूँ पर तंजिया मस्कुराहत नमुदार हुई आखिरा कार आपको ख्याल आ ही गया कि मैं हाशिर अली हमदानी की वाइफ हूँ सच कहते हैं मर्द बहुत खुदकर्ज होते है और तस पर जान भी लुटा दे उसे फिर भी कदर नहीं आती वो बस अपनी अना में रहता है लेकिन जैसे ही उसी आउरत से जब कोई मन पसंद खुशी हासिर होने लगे वो दो टक्के की आउरत सरका ताच बन जाती है जवेरिया के तंज पर हाशिर का हाथ थमा था चमच बाउल में रखकर इसने जवेरिय की थूड़ी से पकड़ कर उसका रुक अपनी जानिब किया मर्द जात होते ही खुदगर्ज है एक पत्थर की मानिं होता ही मर्द ना आसानी से तूटता है और ना ही कोई शकल में ढलता है लेकिन औरत की जात एक गिली मिटी की तरह है इसको प्यार महबब से जिस भी शकल में ढालो वो ढल जाती है गलती है अगर मैंने की है तो सुधार भी मैं ही रहा हूँ हलका सा थूड़ी पर दबाउट डाल कर इसने चमच इसके मूँ में डाला जो जावेरिया इसकी चालाकी पर कुछ गई ही नहीं पाई हाशिर ने भी मज़ीद कुछ नहीं कहा और बिना बोले उससे बस रोड स्लेट खिलाता रहा भाई लाइबा खान का इमपायर्स का पता है आपको मुन्ताह के सवाल पर ड्राइवर हैरान हुआ जी बिबी जी इधर मोर ले मुझे वहीं जाना है वहां तक जाने की इसने हिम्मत तो कर ली थी लेकिन दिल में ये खौब भी था कि नजाने गाजान का क्या रद्दमल होगा ये तसावीर इसी अंदाज मिल गई थी जिसे मुन्ताहर अशर की लिग गई थी लेकिन इज़त और एतिबार से खुझ से जादा है इस मामले में अगर मुझे आपकी नाराज़की भी सहनी पड़ी तो वो भी बरदाश्ट कर लूँगी अटर लहजे में सोचती वो सीट से टेक लगा गई मुझे मिस लाइबा से मिलना है आफिस में अंटर होते ही इसने एक आफिस वर्कर से पूछा आफिस वर्कर की अधुरी बात सुनकर वो तेज़ी से उस जानी बाई जहां इसने इशारा किया था अपनी हालत की भी उस वक्त परवा नहीं थी तेजी से वह दर्वाजा खुलकर अंदर दाखिली जहां लाइबा दो कलाइबा दो कलाइबा के साथ मस्रूफ थी मुझे तुमसे बात करनी है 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 मुंताह एकदम चिलाई मिस्टर लोगारी मैं आप से बात में मिटिंग करती हूँ इस वक्त के लिए माजूर अच्छाती हूँ दोनों कलाइंट सर अजबात में हिलाए बाहर की जाने बढ़े थे क्या हुआ है मुंताह तुम इतनी गुसे में क्यों हो तुम गुसे की बात कर रही हो मेरे दिल कर रहा है एक जोरदार थपड़ मार कर तुम्हारी हकीकत तुम्हारे मुझ पर मारू और बताओ कि तुम क्या गुनाह कर चुकी हो मेरे यनि मुंताह सुल्तान के शोहर पर इल्जाम लगाना चार रही थी तुम समझती थी कि मैं उन तसाविर पर यकीन कर लूँगी घलत फैमी है तुम्हारी तुम क्या पुरी दुनिया भी या कोई मेरा अपना भी मेरे शोहर पर इल्जाम लगाएंगा ना तो मैं तब भी यकीन नहीं करूँगी के साथ ये गलीज हरकत कैसे करेंगे शर्म से ढूब मर जाओ मैं तुम्हारी सारी चाला की समझ चुकी हूँ तुमने महस गाजान को बरबाट करने के लिए उनके साथ बिजनस स्टार्ट करना चाहा था शुकर है कि उन्होंने मेरी बात नहीं मानी वरना नचाने तुम क्या क्या धोके बाजी करती मेरा इतिबार का तुम ये सिला दोगी मुझे उमीद नहीं थी गाजान सही कहते हैं कि हर किसी पर इतिबार नहीं किया जाता लेकिन ये मैं ही बेवकूफ हूँ जो हर एरे गयरे पर इतिबार कर लेती हूँ इंकार किया था उसे मैं कैसे छोड़ दू और तुम जो इतना अकड़ रही हो अगर तुम्हारी हकीकत मैंने गाजान को बता दी तो कहीं मुँ दिखाने के लाइक नहीं रहोगी बस मिस लाइबा आगे एक लब्स भीमत कहिए का वन्ना मैं भूल जाओंगा कि आप एक औरत है इससे पहले उमजीद कुछ बोलती गाजान की धार ने लाइबा की बोलती बन करवाई मुझा बेसाफता अपनी जगे से उचली लाइबा का भी रंग एकदम फक हुआ गाजान की हाने की उसे उमीद नहीं थी आप मुझा के मुझे सरसराहट की तरह निकला गाजान कदम ब बताएगी खुद से जादा मुझे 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 गाजान पर यकीन है बहतर यहीं होगा क्या इंदा आप हमारी लाइफ और मेरी कंपानी से दोर रहेंगी मैं नहीं चाहता कि एक औरत पुलिस इस्टेशन और रदारत का चकर काटती रहे गाजान की धंके सुनकर ल चले बीवी लाइबा को एक नज़र देखते मुंता को लियो आफिस से निकलता चला गया लाइबा एकदम कुर्सी पर गिरी थी सारा बना बनाया प्लैन गहरी खाई में जा गिरा था बासों से थामकरों से गारी में लाया मुंता ने उसे पुकाना चाहा लेकिन गाजान का सपाट अंदाज देखकर मुंता ने चुप सादली सारे रास्ते खामोश डरी सहमी सी गाजान को देखती रही जिसका चहरे काफी हद तक सपाट था गाजान की नाराजगी को देख देखकर मुंता की जान हलकान हो रही थी काजान मेरी बात सुने मैं आपको बताना चाहती थी लेकिन वो तसाविर मेरा दिमाग खराब कर गई खामूश हो जाए मुन्तहा मैं इस वक्त कुछ नहीं सुनना चाहता सक्ती से करकर इसने गाड़ी की स्पीड बढ़ाई मुन्तहा ने बेसाखता हाथ मसले थे गाड़ी घर के आगे रोकी वो तेजी से बिना मुन्तहा को साथ ले उतरा और आगे बढ़ा मुन्तहा ठकी ठकी सी नजर गाजान की पुछत पर डाल कर गाड़ी से उतरी थी हेल्स की वज़े से मुन्तहा को चलना मुश्किल हो रहा था गाड़ी का सहरा लिवांगे बढ़ी थी कि जब गाजान वापस उसके जानी बाया और बिना उसे सोचने समझने की महलत दी उसे गोद में उठाए अंदर के जानी बढ़ा मुंता की हलकी सी चीफ निकली ने आपको गाजान की बाहों में देखकर वो शर में देख लेती तो नजाने मुंता कैसे नजर मिला पाती गाजान उफिस में उसे इस देख चुका था इसलिए वहां से सहरा दिये लाया था वरना इसने सोच लिया था कि वो उससे बात तक नहीं करेगा लेकिन शायद गाजान सिद्धी का दिन मुंता के इस हद तक नर्म पिचा कर भी उसे तक्रीट नहीं दे सकता था फिर मुझे बिना बताए आपने ये काम किया चाती क्या है आप क्यों इतनी सिद्धी है जिस काम से मैं आपको रोकता हूँ आप वही काम करती है एक मरतबा में मुझे बताना गवारा नहीं किया हर आप क्या समझती है कि आप बड़ी हकीकत मुझे चुपाएगी तो क्या मैं खामुश रहूँगा मुंतहा मेरी नजर हर वक्त आप पर है आपके सोने जगने, खाने उटने बटने हर चीज़ का मुझे इल्म होता है इन चन्द माह में इतना तो मैं जान गया हूँ कि आपका रवया किस वज़े से बदलता है मुंतहा के चरे पर आज कोई मलाल नहीं था हाँ, ये डर जरूर था कि वो गाजान को नाराज कर चुकी है उसे मनाना थोड़ा मुश्किल होगा गाजान, मैं मुंतहा बखलाई कुछ नहीं सुनना मुझे मुंतहा अपना नाम सुनकर वो समच चुकी थी कि गाजान नाराज हो चुका है धिरे से उठकर वो गाजान के करीब आई जानती हूँ, आपको बिना बताए गई थी लेकिन गाजान जाना भी जरूरी था वरना वो लड़की हमारे जिन्दगी में जहर घुलने जरूर आती काजान का हाथ थामकर इसने धीमे मगर पुरकशिश लेटे में कहा था काजान के जहरे पर अब भी सर्द महरी थी काजान रियली सौरी लेकिन उस वक्त मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी मानती हूँ, आपको बिना बताए जाकर गलत कर चुकी हूँ, लेकिन लेकिन क्या मुंतहा इस लेकिन कोई ही रोक दे, मुझे मज़ीद कुछ नहीं सुनना लीज काजान मुंतहा की आवाज में नमी घुली बस, यही हत्यार है आपके पास फौरान से पहले सने आंकों से आंसु बेमोल होने से बचा लिया और बेसाफता इसके गिर्द बाजु हायल कर गया मुंतहा से चाह कर भी नाराजगी रखना इसके लिए इक्तियार में नहीं था मायरा, जवेरिया की बहन मैं इस शक्स से तंग आ चुकी हूँ इस हद तक वो पाबंदी लगाने लगा है कि मैं मुझे लगता है मेरा दम घुट जाएगा क्या मुसीबर गले ले बैठी हूँ मैं मुझे नहीं पता था कि उस शक्स को काबू करना इतना मुश्किल होगा जब से हाशिर को जवेरिया की प्रेगनेंसी का पता चला था सब काम फरामोश किये ओ बस जवेरिया की जाथ में गुंग था इसका खयाल रखना खाना पीना गर्ज हर चीज़ का खयाल रख रहा था और यही चीज जवेरिया के लिए सरदर्द का बास थी आजाती एकदम खतम होकर रह गए थी और दूसरी जाने हमदान का नंबर भी नहीं लग रहा था अजीब चिर्चड़ापन जविरिया पर हावी हो चुका था जविरिया अपनी जल्दबाजी में तुम बेवकूफी मत कर देना इतनी मुश्किल से तुम यहां तक पहुंची हो और अब तुम बेजार होने लगी हो बस चन्द दिन हैं यह सब कुछ हमारे हाथ में होगा बस तुम्हें उसकी फैमिली के बारे में जानना है क्यों कहा है और हाशरें से क्यों नहीं मिलता क्योंकि अब हमारे लिए बहुत मददगार साबित होगा ऐसा नहों कि कल को वो हमारे लिए मुश्किल खड़ी कर दे मायरा मुझसे सबर नहीं हो रहा दिल कर रहा है उसे जान से मार दू लिकिन अगर उमर गया तो मेरे हाथ कुछ नहीं आ पाएगा एक ये हमदान नचाने कहा चला गया है उस शक्स को बस मेरी चाह होती है तब मुझ उठाए चला आता है मायरा बेसाफता हसी थी चल जवेरी चल आ जाएगा वो तेरा हैंसम बस सबर कर लो और हाँ जब भी आए मेरी मुलाकाद जरूर करवाना उस जालिंग से क्या परसनलिटी क्या अंदास है उस शक्स का बस दिल करता है कदमों में दिल रख दू मायरा आपकी गोया राल टबकी थी चट आप मैं तुम से अपनी परेशानी शेयर कर रही हो और तुम उस हमदान के गुन गा रही हो दफ़ा उटा, मुझे अब तुम से बात ही नहीं करनी तैजी से इसने कॉल काट कर मुबायल दूर उच्छा ला था और खुद अपना सर दोनों हाथों में थामा था यहां रख दे, कमरे में रशीद नौकर मुटलिफ हैंड बैक्स उठाए रूम में दाखिल हुआ उसी के साथ गाजान भी अंदर आया था मुझे अगदम चौकी, रशीद तमाम बैक्स रखे वहां से जा चुका था गाजान, ये सब क्या है मुझे की नजर इन बैक्स पर थी ये सब कुछ है गाजान ने कहे कर बैक्स खोल कर इसने तमाम बाक्स बाहर निकाले मुझा की हरत से आँखे पहली गाजान, ये सब क्या है आप तो हाई हिस पसंद थी फिर ये फ्लेट शूस क्यों मुझे नजर फ्लेट शूस पर गई जो गाजान नजर ने कितनी तादाद में ले आया था वो, वो ये गाजान का हाथ बेसाखता सर पर गया जो अब तक समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या दे वो आप मुझे फ्लेट शूस पसंद आ गए है इसके जवाब से मुंतहा के चहरे पर मुसकुराण चमकी थी वो समझ चुकी थी गाजान कल इसके पाउ में हिल्स देख चुका है इतनी जल्दी आपकी पसंद भी बदल गई वाँ, आप तो बहुत फास्ट है शरारत आमीज अंदाज में भेकर वाँ जरासा जुकी गाजाने तीखी नदस पर डाली बीवी, इतने सवाल कौन करता है बस आप आज से इनी यूज करेगी मज़िद कोई सवाल नहीं मुंतहा को बैट पर बिठाए एक सिल्वार पुरकशिश सिंपल से सिलिपर इसके कदमों में रखी बुकलाहाट के संग कहता वो मुंतहा को मस्कूराने पर मजबूर कर गया इसकी मस्कूराहाट देखकर गाजाने से एक घोरी से नवादा जानता था गाजाने वोचिश अब अब उसे बार बार तंग करेगी पर मुझे तो हाई हिल्स पहननी है और मुझे भी अब हाई हील्स अच्छी लगती है इता हुदर देखते हैं इसने गाजान को छिड़ा नहीं आप सिलीपर पहनेंगी अब मजीद मस्कुराहट नहीं और मजीद मजाग भी नहीं वनना मैं बहुत बुरा पेशा हूँगा मस्नी संजीजगी से कहता हूँ मनताह के कहकई की वज़े बन गया था उफ गाजान वेरी फणी मनताह के कहकई देखता हूँ भी गहरा सा मस्कुराया गाजान मकल से एक बात सोच रही थी एकदमों गाजान की जानिम बुड़ी जो लेपटाप पर एक एहम फाइल देख रहा था हूँ क्या सोच रही थी गाजान के ध्यान अब भी लेपटाप के जानिब था गाजान मेरी तरफ देखे इसने लेपटाप बंद करना चाहा लेकिन गाजान इसका हाथ थामा वेट आ मिनिट बीवी बस थोड़ा सा है मुन्ताप ने हाथ चुड़ा कर रुप बदला एक तरह से इसने नाराज़गी का इजहार किया बीवी लेपटाप शट डाउन करके इसने मुन्ताप को बाजो से पकड़कर रुख अपनी जानिब किया और कंदे के किर्द बाजो फिलाया अब बताएं क्या सोच रही थी कुछ नहीं आप बस काम करें मुन्ताप ने नाग चड़ाई उफ इतनी जली से काम से अगर कमाऊंगा नहीं तो बंदा बशर अपनी बेबी की खौइशात कैसे पूरी करेगा मुन्ताप की नाग दबा कर इसने मुन्ताप को मजीद चड़ाया मुन्ताप की बेसाफता पल के लरजी उफ गाजान मुन्ताप ने गाजान को हलका सा जटका अच्छा बताएं क्या सोच रही थी मैं सोच रही थी कि वो तस्विर लाइबा ने किस वक्त ली थी और आपने मुझे क्यों नहीं बताया कि ये सब कब हुआ आकरी बात इसने घूरी के संग कही थी बहुत जल्ब ख्याल आ गया आपको पोचने का जैसे आपने चुपाया था मैंने भी चुपा लिया गाजान मुंता ने मूफ लाया बीवी छोटी छोटी बातों पर पर परिशान नहीं होते इन आम से मामलाब को मैं हैंडल करना अच्छे से जानता हूँ मैंने आपको पताया ना ठहा लेकिन इस प्यारी सी खबर ने मेरी सारी फिकर भुला दी थी इसलिए मुझे याद ही नहीं रहा था खर इस दिन मेरे कपड़ों पर जूस गिर गया था वाश करने उपर गया तो मिसलाइबा भी वहाई और डील के लिए मनना समाज़त करने लगी तब ही अच्छाना को मेरे करीब आई बिना मुझे समलने का मौका दी मुझे से लिप्टी थी मुझे साथ तक गाजान के लबों पर अपना हाथ रख दिया बस मुझे मजीद नहीं सुनना अच्छा हुआ आपने मुझे नहीं बताया वरना मैं उस चुडेट को जान से मार देती सीने पर सर रखे इसने गाजान को कहा अब पूरी बात तो सुन ले फिर आपके छोटे दिमाग में नया सवाल आएगा नहीं नहीं मजीद नहीं सुनना और आप भी खामुश हो जाए वरना मैं रूम से चले जाओंगी मुंता की दम के सुनकर गाजान का कहका वैसे मुझे यकीन नहीं था कि आप उन तस्मीरों को सच नहीं मानेगी क्योंके लाइबा आपकी बेस्ट फ्रेंड रह चुकी है गाजान अब आप मुझे शर्मिंदा कर रहें जानती हूँ गलती हुई थी मुझसे लेकिन आप पर खुद से ज़्यादा यकीन है दीमे से कहकर वो इसके सीने में मूझ छुपा गई मेरी नादान बेवी गाजाने सर जटका और आखी मुंदी थी मिस लाइबा क्या माफी की कोई गुंजाश नहीं है हाशिर अली आज फिर नाइबा के आफिस में मौझूद था अगर गलतिया इस शक्स ने की थी तो सुधार भी खुद रहा था वाट ये आप क्या कह रहे हैं इसकी काया प्लड पर वो हैरान हुई थी मुंदाह से हुई कल वाली इज़त अफजाई का जिकर इसने हाशिर से नहीं किया था मुझे उसकी बरबादी चाहिए मिस्टर हाशिर आप शायद अपनी डिल भूल चुके है और अब अपनी बात से इंकारी हो रहे है मैं कुछ नहीं भूला मिस्ट लाइबा और ना भूलना चाहता हो हो सकता है कि आपको गलत फैमी हो मिस्टर गाजान ऐसी नेजर के नहीं लगते कि उन्होंने आपके बाबा को नुकसान पहुँचाया हो वाह मिस्टर हमदानी अब आपको ये गुमान होने लगा है कई मुंताह से हमदर्दी तो नहीं हो रही ये तो दिन में काया पलट कैसे हुई है लाइबा का तन्जिया अंदास सुनकर हाशिर के माथे की तेवरी चड़ी मिस्ट लाइबा आप अपनी हद पार कर रही है इतनी अजाज़त मैंने अपनी बीवी को भी नहीं दी कि वो मुझसे इस अंदास में बात करे एक बात याद रखना अगर आपने मुंताह और गाजान की तरफ मैली नजर भी डाली तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा ऐसे जगे गायब करवाऊंगा कि आपकी फैमिली आपको मरा हुआ समट कर सबर कर लेगी गहरी नजर इस पर डाली पुरा सरार लहजे में लाइबा को धंकी दे कर वोहाँ से निकलता चला गया लाइबा सुन सी उसे जाता देखती रह गई यह मलाल भी क्या चीज़ है इनसान को उस वक होता है जब सब कुछ रेट की तरह हाथ से निकल जाता है यादों के नाग पल पल दिमाग को ड्रसते है अपने अलफाज ही सामने खड़े उसका मजाग बनाते है लेकिन हाशिर अली ने शायद इनाग अपने इर्दकित सक्ती से बांदे हुए थे खुद को अजियत देना शायद यही होता है कि इक्तियार में होने के बावजूद उस शेय को चूना तो दो उसके जानिब देखना भी हराम कर लिया हो घर वालों की याद बलमा बलमा इस हद तक हावी हो चुकी थी कि हाशिर का दिल चाहता कि एक मरतबा इस देहलिस पर कदम रखे और ऐसे गिरगडा कर माफी मांगे कि माफी लवस में पना मांगे लेकिन वो शक्स अपने आपको दोहरी अजियत में रखना चाहता था ना वहाँ जाना था ना माफी लेनी थी क्योंकि इतना तो उसे अंदाजा था कि उस घर में उस जैसे पत्थर दिल नहीं रहते उसे माप भी कर देंगे और अपना भी लेंगे लेकिन उसे फिर भी सुकून नहीं मिलेगा क्योंकि वो गलती नहीं कुना कर चुका था और माफी मांकर भी कौन सा सुकून हासिन होता मुंता सुल्तान तो उसकी दस्तरस से बहुत पहले निकल चुकी थी जैवलिया की लाग फिकर करता लाग उसे एहमियत देता लेकिन इसके लिए इसका दिल नहीं धड़कता था दिल उसकी कुर्बत में साकी थी रहता था मुंता सुल्तान का हलका सा नाम भी दिल में ऐसी हलचल मचाता था कि हाशिर अली को ये मानना ही पड़ता था कि उसी मुन्धा सुल्तान से महब्बत हो गई है उसी बदकरदार लड़की से महब्बत हो चुकी है आज दिल की हालत ना जाने क्यों हद दर्जे बेसुकून थी कुछ सोचकर इसने अफजल कार्ट का नमबर डायल किया पिछले दो माह से वो उसके साथ राप्ते में था जो से पलपल की खबर पहुँचाता था अफजल सब ठीक है कॉल पिक करते ही इसने बेकरारी से पुछा जी साहब जी मारिया बीबी के घर बेटा हुआ है खुशी की खबर सुनकर हाशिर की आप नम ही क्या मारिया वो मामू बन चुका था जी साहब जी आप मामू बन गए हो साहब जी एक बार आ जाओ अगजान बड़ी बीबी आपको बहुत याद करते हैं अफजल ने भी अपना फर्ज निभाना जरूरी समझा आउंगा अफजल पस चनद दिन मज़ीद माफी की पूरी तैयारी करके साथ आउंगा अफजल मुझे किसी भी तरह बच्चे की फोटू भेजना जी साहब जी अशर बाबा को कहूंगा वो आपको भेज देंगे अशर क्या अशर भी वापस आ गया है हाशिव पर बे तरबे खुशी की धमाके हो रहे थे जी साहब जी वो चार माँ पहले लोटे हैं अफजल तुम अशर से कुछ मत कहना मैं खुद जल जल लोटूंगा अफजल तुमने ये खुशी की खबर सुना कर तो मुझे पर एहसान कर दिया है साहब जी ऐसा नहीं है अब आप मुझे शर्मिदा कर रहे हैं नहीं अफजल खर तुम मुझे इत्तिला करते रहना अलविदाए कलमात अदा करके इसने फोन बन किया था हाशिव किसका फोन था फ्रेज सी वो वाश्रोम से निकल कर साइट पर मौझूद काउच पर दरास हुई हाशिर की चहकती आवाज सुनकर चौंकी थी जवरिया खुशी की ही तो खबर है मैं मामू बन गया हूँ खुशी का हैसास आज हाशिर की चहरे पर नुमाया था बाजों से थाम कर उसे बराबर खड़ा कियो खुशी से चहका था जवरिया एकदम चौंकी वाट ये क्या करें आप आप और मामू और आपकी फैमिली कहा है और आपको कैसे पता चला जवरिया ने सवालाद की बच्छार की कोई आज हाशिर की फैमिली का राज भी खुलने वाला था हाँ मैं वामू येकदम और जवरिया को अरगले लगा गया जवरिया के चहरे पर बेजारी नुमाया थी हाशिर आपने मुझे कभी बताया नहीं कि आपकी फैमिली कहा है जिरे से अलग होकर इसने हाशिर के जानिक देखा तुमने पोछा नहीं मैंने बताया नहीं अब पोछ रही हूं तो बता दे जवरिया जिंड आई अच्छा यहां बैठो बताता हूं मेरी फैमिली गाओं में आबाद है तुमसे शादी करने की पादाश में मुझे घर से निकाल चुके हैं मुंता की सचाए हुदास था तौर पर छुपा चुका था वाट आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया हाशिर जवरिया पुरानी बाते भूल जाओ कैसे भूल जाओ हाशिर दो साल होने वाले हाशिर और आप मुझे अब बता रहे हैं इसका मतलब जब आप की फैमिली चाहेगी आप मुझे छोड़ देंगे जवरिया का सवाल हाजिर था ना मुम्किन वो कभी ऐसे नहीं चाहेंगे और ना मैं तुम्हें कभी छोड़ूँगा यकीन भरे लहजे में कहता जवरिया को एक नहीं परिशानी दे चुका था मैं बस 20 मिनिट में पहुँचता हूँ लेकिन आपने खुद को हलका नहीं करना मौम को रूम में बुलाएं जल्दी मैं आ रहा हूँ अच्छा ठीक है पर आप जल्दी आएं जल्दी जल्दी का शोर मचाती हूँ आज खुशी से दिवानी हो रही थी ये भी भूल बैठी थी के चन्द माह बाद वो भी मा के रुद्बे पर फाइंस होने वाली थी गाजान के आती ही वो से लिए हॉस्पिटल के लिए निकली थी गाजान मुझे यकीन नहीं आ रहा मैं फूपू उस अपने भरे भरे वजूद पर बड़ी सी चादर ओड़े हाईलाइट बालो को पौनी में कैद किये जो के गाजान की फरमाईश पर हाईलाइट करवाए गए थे खुशी से दमकती मुझे गाजान को इस वक छोटी सी बच्ची मालू हो रही थी वक्त की डोर मजीद आगे सरकी हम्दान का उनकी जिंदगी से जाना मुझे को पूर सुकून कर चुका था ना मुझे ने दोबारा गाजान से हम्दान के मतालिव पूछा था और ना गाजान ने जिकर किया ना जाने वो कहा था इस बात से मुझे को कोई सरोकार नहीं था बीवी आराम से कुपो तो आप बन गई अभी ममा बनना बाकी है और ममा का बेबी क्या सोचेगा कि ममा को मेरा ख्याल ही नहीं रहा गाजान मुझा के बलके लर्जी थी चले आज आए हॉस्पिटर आ चुका है कंदो से सिधामे और कॉरीडर में दाखिल हुआ सामने पूरी फैमिली मौजूद थी लेकिन जिसे देखकर वो चौंकी थी और शक्स भी उसी की जानी मतवज़ था अशर की नजरे जिसे आज मंताह के इंतिजार में ही थी मारिया से उसने मंताह का सिकर सुना था लेकिन डूबर और मुलकात आज पहली बार थी मंताह उफलक कांपी और इसने गाजान का हाथ थामा था दीवी चले रुक क्यों गए पहले तो इतनी एकसाइटेट थी और अब आगे नहीं बढ़ रही क्या ख्याल है मैं कोई मदद करूँ मंताह ने हाथ पर हलके से नाखुन गाड कर गाजान की बुलती बन कर आई और धीरे से आगी बड़ी सबसे मिलती वो रूम में दाखिल वी जहां मारिया उस ननी सी जान के साथ बैठी थी गाजान सब के साथ बाहर ही मौजूद रहा आपको आज मैंने पहली मर्तबा यहां देखा है काजान से हाथ मिला कर इसने अब रुच काई मैं अशर हूँ मारिया का बड़ा भाई हाई स्टेडी के लिए ओट आफ कंट्री था चन्द माह पहले वापस आया हूँ ओ, I see मौनताह भी बाहर आई और काजान के बराबर खड़ी हो गई नाइस टू मीट यू काजान ने हाथ बढ़ाया जिसे अशर ने गरम जोशी से थामा था कैसी है मौनताह अशर ने आखिरकार हिमत कर ही ली थी मैं बिल्कुर चीक हो, स्टेडी कंप्लीट हो गई अंदास सपार था अजनबियत की इंतिहा देखकर अशर ने लब भेजे थे एक भी फालतो सवाल इसने अशर से नहीं पूछा हो गई, आपके हजबेंट बहुत अच्छे है अशर ने दिली तोर पर तारीख की थी नजरे अब भी जुकी हुई थी मुंता मेज अंकारा भर्ग कर रहे गई गाजान की मेज मुस्कुरा कर रहे गया कुछ देर वहां रुक कर वो वापस घर की चानिक रवादवा थे इतनी बड़ी नेमत इस रब ने मुझे दे दी समझ नहीं आरा कैसे खुशी का इजहार करो मारिया का हिद्द जदा हाथ सैलाए आफाक खुशी से लबरेस लहचे में बोला था छोटा सा गोल मटोसा हुनैन आफाक चंद दिन में ही सबकी आँखों का तारा बन चुका था मारिया कितना नाजुक है दिल करता है उसे सीनी से लगाए रखो इसका मतला बेटा मुझसे ज़्यादा प्यारा हो गया है मारिया ने मस्मुनी गुस्से का इजहार किया तुम तो यहां पहले से हो इस दिल में आफाक ने हाथ थाम कर सीने पर दिल के मुकाम पर रखा अब मेरे बेटे की भी जगे बन चुकी है आफाक का जवाब सुनकर वो मस्कुराई थी शुक्रिया मारिया मेरे जिलंकी में आने के लिए मुझे अपनाने के लिए मुझे इतनी बड़ी खुशी देने के लिए मारिया के हाथ पर लंस अता किया इसने मारिया की जात को मौतबर किया आपका भी शुक्रिया आफाफ, खुशियों को मेरे दामन में भरने के लिए, मेरी हिम्मत बनने के लिए, इससे पहले वो मज़िद कुछ कहती, धन्ने हुनान के रोनी की आवाज से, वो दोनों मुस्कुराए थे, जल्दी से उसे खतम करें, फिर आपने सोना है, मुंतहा को नजरों के हिसार मिली, इसने चमच इसके करीब, मुग के करीब किया, आखरी आयान की वज़े से गाजान ने इस पर पैट से उतरने की पापन्दी आयत कर दी थी, वक्फिस उसे सूप पिलाता था, गाजान का ध्यान बाउल की जानित था, जब मुंतहा की आवाज इससे च कुणा टोकी और चमच बाउल में वापस रखा, इसका मुझ जुकाना, मुंतहा को हैरान कर गया, मुंतहा का सवाल ये ठहरा बेताबी में तब्रील हुआ, गाजान के जवाब क्यों बेताबी से मुंतजर थी, गाजान, मुंतहा ने दोबारा पुका रहा, हम्, क्या हुआ, काजान का हुँ कहना, मुंतहा को बुरा लगा, मैंने कुछ पूछा है, मुंतहा ने तीके अंदाज में कहा, दोबारा पूछे, काजान का सवाल हैरान कुम था, मुंतहा को आज वो कुछ अलग लगा, वक्त के साथ-साथा बहुत नक्चड़ी हो गई है, अब नहीं पूछ चन्द लबस के अगर सने मू मोड़ा बीवी पुछे थोड़ी पकड़ कर से मुंता का रूप मोड़ा लेकिन मुंता खामुश रही गाजान का सरा मजीद बढ़ा मैंने पूछा था कि इतनी महबत कौन करता है गाजान सिद्धिकी करता है अपनी मुंता से पुरकशिश अंद जैसुस था बेहद जवाब भी हाजिद था इसके जवाब को सुनकर मुंता की सेया आँखों में महबत के जूद रौशन हुए थे किसमत पर रश्क आया था दिल चाहा कि सारी हकिकत इसके गोश गजार कर दें तोड़ दे कसमे वा दें बता दे किसी और की होकर उस तक गासान से पहले एक कमजर शर्क्स की थी लेकिन आज़ भू खुदी रुख चकी थी ये चन्द माहा मुंता सुल्तान को गासान की महबत इजज़त चाहत में तमाम तर तकलीव दालमाद भिला दिय थे दीवी कहां खो गई एकदम मुंता कासान के गले लगी इतनी महबत मत क करें गासान इतना इतिबार भी मत करें कहीं आगे कुछ मत बोलिएगा गासान के सरगोशी कांज के नजदीक महसूस हुई मुंता की आवास थमी लहजे की सरदपन मुंता की रुख को मंजमित कर गया था हाथ की गिरफती अखलब दीली हुई गासान नाराज नहीं होना मु गासान मुझे नौफिल अदा करने हैं मुंता की आवास सुनकर वो इससे दोर हुआ चले आएं वो इसका हाथ थामें धेरे से थामें वाश्रूम के जानी लाएं वजब करके चाह नमाज बिचाए इसमें दो रकात नफिल की नियत बांदी थी गासान इसके करीबी चेर पर दफन करती हूं कि मैं किसी हाश्र को नहीं जानती वो कौन था मैं नहीं जानती मेरी पहचान गासान से देगी है मेरे जिन्दा के गासान के नाम से शुरू उसी के नाम पर खतम होगी आद के बाद मेरे दिल वो दिमाग में सिफ और सिफ गासान होगा अल्ला पाक मेरी फर्माईएगा मुझे थाबित कदम रखिएगा आमी दूआ मांगकर उठी थी कि पहलों में शदीद दर्द महसूस हुआ आंखों के गिर्द गहरा अंदेरा चाया लबों से गाजान का नाम निकला गाजान ने फौर मुसे थामा था लेकिन वो होश और फिरत से बेगाना हो थी मिस्टर गाजान मुबारा को बेटा हुआ है डॉक्टर के आवाज सुनकर गाजान की आंके जैसे एकदम रोशन हुई थी बेटा डॉक्टर मेरी बीवी कैसी है वो ठीक है घाजान की बेताब भी देखकर डॉक्टर मुस्कुराई थी जी अलहम्दरिल्ला हो बिल्कु प्रायल की वो फोन कान से लगाता इदर उधर चक्कर लगाता बेताब हो रहा था मॉम मॉम आप दादी बन गई मॉम मैं बाबा मॉम आप जल्दी से हॉस्पिटल आ जाए वाट गाजान क्या सच कह रहे हो मैं अभी आती हूँ दूर खड़ा हाशी ये सब देखता सब्त की आखरी इंतिहा पर था मॉम आज मा की रुद्बे पर फायस हो चुकी थी किसमत की सतम जरीफी थी या फिर ना जाने कौन सा इतिफाक के जविरिया को वो कुछ देर पहले इसी हॉस्पिटल में लाया था जहां गाजान पहली मौजद था गाजानी वार्ड में उसे देखकर वो तमाम तर मामला समझ चुका था दोनों को शायद एक साथ ही ये खुशी नसीब होनी थी हाशर का दिल जहा कि एक बार वो वेवी रूम में जाकर मौन्धा का वेवी देखा है शायद इसके जलते दिल को कुछ सुकून नसीब हो गाजान का खुशी से दमकताव चहरा जानी दे रहा था दिल के वो एक सुकून भी था कि मंधा सुल्टान खुशिया रास आ चुकी है और बेसुकूनी भी कि ये खुशी का जरिया कोई और था दूर खड़ा काजान सामने मौजुद वार डुबाय को वालेट से चर्ड नोट निकाल कर दे रहा था दूर से ही इ मर्दगी से वो वापस अपनी दुनिया के जानी मूच चुका था क्योंकि मंताह सुल्टान अब इसकी रहा नहीं रही थी बेटी की नवी सुनकर भी हाशिर के चेहरे पर कोई खुशी की रमा जाहर नहीं हुई डॉक्टर की हिदायत सुनकर सर अजबात में हिलाए वो चेहर पर बैठा कुछ देर बार डॉक्टर एक वाइट कंबल में छोटा सा गुलाबी सा बच्चा उसके हाथ में थमा कर जा चुकी थी हाशिर का वजूद एदम कामपा था नहना सा रूई के कालो जैसा वो बच्चा हाशिर की रूख तक फिला गया ये कैसा वक्त था कापते हाथों से उसने हलका सा गाल चुआ अपनी तनहाई का उसे आज शिदत से एहसास हुआ दिल ने खर्याद की थी कि काश इस वक्त उसक हो जाते दिल दिल में इसने कहा बाप बनकरी उसे आज ये एहसास हुआ था कि माबाप क्या चीज होते है अम्मी मुझे हलका सा लख निकला रांग से एक आसु निकल कर इस बच्चे के काल पर गिरा बच्चा ज़रा सा कसमसाया था और फिर गहरी नीन में सो गया अपने पर एक सुकूत था लेकिन एक तकलिब भी उसकी खुद की खरीदी गई थी अगर एतिबार करता तो शायद आज ये वक्त ना होता लेकिन वक्त गुज़ा चुका था हाश्र लिया आज अकेला अपनी खुशी भी इस पर सुकून तरीके से नहीं मना पा रहा था बीवी कैस गाजान को हलका हलका सा पुकार रही थी और गाजान बेताबी सा उसके उतने का मुंतजर था इसके लवों से अपना नाम सुनता वो पर सुकून था कि नीन में भी उसके हवासों पर हावी था ये ख्याली खुशकुन था कि मुंता की जान गाजान में थी समरीं बेगम काजान की जाने देखकर हाथ बढ़ाया। जी काजान की जान। फारं काजान उठकर मुणत्अ के पास बैट पर दराज हुआ। गूल को इतना सा। बच्छा भी पुर्सकून सा काजान की गोड में मौझूद था। जैसे उसे ये गोड पसंद आई थी।। मेरा बच्छा गाजान ने बच्चे को उसके पहलों में लिटाया था और खुद उसके माते पर अपने लब रखे निधाल सी मुन्तहा मुस्कुराई थी बीवी बच्चा नहीं आबान आबान सिद्धी की है ये गाजान की नहनी जान आबान मुन्तहा के बालों को हलका से सवांते इसने अपनी मताय जां को एक नाम दिया बीवी आड़ाप ने मुझे मुझे मुकमल कर दिया मेरी तकमील मुकमल हुई मुझे जिन्दगी के सबसे बड़ी खुशी दी है लव यू गाजान के जान लव यू सो मच बीवी आज पहली मरतबा इसने मुन्तहा को लव यू बोला था लवजों से जादा वो अमलन इजहार करने का कायल था मुन्तहा हलका सा मसकाई थी मौम को बताया जी बता दिया वो अभी कुछ देर पहले बाहर गई है दादी बनकर तो गया पाउ जमीन पर नहीं तिक रहे सुबा से दस मरतबा आपका पूछ चुकी है अभी आती ही होंगी कॉम्रेट्स मिसिस गाजान डॉक्टर के आवासन को रग्दम हामुश हुआ था कैसा फिल कर रही है डॉक्टर के सवाल पर इसने मैं सर हिलाया नबस देखती इसने मुन्ता के चेहरे पर अपने अलफाज से खुशी भेख रही मिसिस गाजान बहुत किश किसमत है जो आपको मिस्टर गाजान जैसे हस्बन मिले है पूरे हॉस्पिटल में उन्होंने अपनी खुशी बार दी है हर एक कोई स्पेशल मिठाय भी जवाई है मेरे रिकॉर्ड में ये पहली मरतबह है कोई इतना खुश भी होता है मुन्ता की नजर काजान की जाने कई जो धीमा सा मुस्कुरा रहा था डॉक्टर इन्हें कब तक घर ले जा सकते है काजान के सवाल पर डॉक्टर मुस्कुराई थी मिस्टर गाजान एक दिन तो ये कमस्का यहां मौजूद रहेगी फिर इन्शालला आप इन्हें घर ले जा सकते हैं डॉक्टर गाजान की बेसबरी समझ चुकी थी इस क्यूट से बेबी को फिलाल बेबी कॉट में लिटा दे वन्ना ममा बाबा के दर्मिया ने क्यूट बच्चा हड़ी का काम करेगा डॉक्टर की बात पर मुंत्वा नजरे जुका गई हाशिर में कुछ पूछ रही हूँ नहीं वो नहीं आएंग और वो आएगी भी नहीं जविद्या के दिल को तसली महसूस हुई यह एक तरह से इसके लिए अच्छा ही था बेबी कहां हैं आके जविद्या को बच्चे का हयाल आ ही गया हाशिर बिना कुछ बोले बच्चे को कौर्ट में से उठा कर जविद्या के पास लाया था एक नजर उसे देखकर जविद्या में हाशिर के जाने देखा जो ना जाने इस वक्त किस दुनिया में गुम था हाशिर कितना प्यारा है जवेरिया के खुशी से भरपूर आवास सुनकर वो चौंका हाँ बहुत प्यारा है और मैंने उसका नाम भी रख दिया है वली हाशिर मगर नाम तो मैंने रखना था जवेरिया के आवास सुनकर हलका से मुस्क्राया तुम नेक्स्ट का रख लेना जवेरिया एकदम खामोश हुई हाशिर ने इसके खामोशी को शर्माना समझा था हाई मुबारुको मेरी बच्ची कैसी हो तुम एकदम पीछे से जवेरिया के अमी के आवास सुनाए दी हाशिर एकलफ मुड़ा और पीछे देखा जवेरिया और शाजिया वेगम मौजूद थी अमी जवेरिया के चाहरा एकदम खिला था कैसे हो हाशिर बेटा माव कर दो हमें गलती हो गई थी हमें नहीं पता था कि तुम जवेरिया को हॉस्पिटल से लाए हो देखो अल्ला ने कितनी बड़ी खुशी दी है अब तो माफ कर दो आंटी आप शर्मिन्दा मत करें अरे नहीं हाशिर भाई शर्मिन्दा क्यों करना है पस अमी को अपनी गलती का अहसास हो चुका है तो माफी माग रही है मायरा का अंदास गुटतगू हाशिर को अजीब लगा था ओ मैस सर हिला कर रह गया आप लोग बैठे मैं आपके लिए कुछ मंगवाता हूँ मायरा के वेबाग नजरे हाशिर को जिन्दाहर्ट में मुब्तिला कर रही थी यहां से बाहर जाना ही उसे मुनासिब लगा ए जीया कब तक काम होगा अब तो दो साल हो गए क्या अब तक अपना काम नहीं कर सकी तू हाशिर के जाते ही शाजिय बेगम अपने अस्मी रूप में आई बच्चे को देखना उन्होंने कवारा नहीं किया अमा यह जो मसीबत गले ली थी उसे तो खतम करना ही था अब थोड़ी तबियत संबल जाए फिर बस यही काम सबसे पहले करूंगी जल्दी कर ले टेविरिया जमील मेरी जान को आया हुआ है शाजिय बेगम का जवाब सुनकर टेविरिया के माथे पर बल नुमाए हुए आपी तुम्हारा हस्बेंट तो बहुत ही प्यारा है मायरा की ठरकी हिस पैदार हो चुकी थी शट आप मायरा दिमाग मत खराब करो पहले ही खराब हो है तुमसे तो अब बात ही करना खुजूल है मायरा नकुष जदा अंदास में कहती बच्चे के जानी मतवज़ ही हलीना मुझे इंगलेंड की टिकेट चाहिए अरजन कोई दिन में पुर्सकून रहना चाहती हूँ हलीना को इदायत देती मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगार सकती मना लो जितनी खुशिया मनानी है तुम्हारी दुनिया वीरान ना कर दी तो मेरा नाम भी लाइबा खान नहीं अपने बाबा के कातिर को मैं इसके कैफे किरदार तक पहुचा कर रहूंगी इसके लिए मुझे किसी भी हद तक जाना पड़या मैं जाओंगी लेकिन तुमसे बदला लेकर रहूंगी दोस्ती के आर्मे जो चुरा तुमने मेरे बाबा की पीट में खोपा था वही चुरा अब मैं तुम्हारे सीने में उतारूंगी एहद भरे अंदाज में कहती उन्होकर को सामान उठाने का इशारा देती बाहर के जाने में बढ़ गई भाई कॉंग्रेट्स आप बाबा और मैं चाचू बन गया हमदान की आवास सुनकर गाजान लब भेज़े हमदान से लाग एक तिलाफ सही लेकिन इससे महबबत बहुत गहरी थी ठैंक्स हमदान दिल चाहा के कहीं से वा आ जाए और उसे गले लगा ले लेकिन उसकी गलती ही उसे गाजान से दूर कर गई थी गाजान की गंबीर आवास हमदान को सुकूर परहम कर गई पुरुच छे माँ बात ये आवास उसे नसीब हुई थी भाई माफ कर दे हमदान की मदधम आवास सुनकर गाजान ने आँखे मैची बिजनिस के क्या हाला थे बात कर रूप बदल कर इसने हमदान को बावर करवाया था कि वो इस सिल्सले में इससे कोई बात नहीं करना जाता ठीक है हमदान ने दो लब से जवाब दिया मुंतास नफरत में मजीद इसाफा हुआ भाई बेबी की पिक्स सेंड कीजियेगा या शौर गाजान ने मजीद दो चार बातों के बात फोन रखा लेकिन गाजान मुं प्लीज क्या आप नहीं चाहती हूँ अपनी लाइफ में सीरियस हो और फिकर मत करे वहाँ पर मेरा एक आदमी उस पर नज़र रखे हुए है वो जहां भी है बहुत अच्छा है गाजान मजीद सुने बगए कमरे से निकलता चला गया देखने गई गए तो ठीक रही हो तुम शाइना और अब तो अशर भी वापस आ गया है इस बहाने तुम्हार रिष्टे की बाद भी कर लूँगी ओ माम प्लीस बस करे मैं तंग आ गई हूँ शादी से हाशिर का जुनूनी रूप देखकर मेरा तो मर्दों से अतेबार उट गया है खल चलते हैं वहाँ देखो क्या हालात होते हैं हाँ माम अब तो जाना जरूरी हो गया है और माम इस बहाने मुंता के घर के हालात की तफसिल मिल जाएगी दोनों माबेती फिर से उपने शातिराना दिमाग को इस्तिमाल करती हमदानी हाउस जाने की तयारी कर रही थी आप लोग कहीं जा रहे है वाइट जिन्स के साथ गिरीन टॉप पहने शाइना ने वहां मौदूद सब को हैरत की नजरों से देखा वो अभी कुछ देर पहले यहां पहुंची थी तुबा वेगम की आँखों में भी हरत नुमाया थी वो सब पहले कहीं जाने के लिए तयार थे हाँ मुंता की घर जा रहे है आज उसका बेबी देड मा का हो चुका है तो गासान भाई ने छोटी सी पार्टी रखी थी वहीं जा रहे है मारिया के जवाब पर शायना करम फक हुआ लेकिन हम तो आप से मिलने आए हैं ऐसा करते हैं हम भी चलते हैं चलो शायना तयार हो जाओ तुबा वेगम ने फौरण काउ से उठी नहीं तुबा बेटा आपका वहाँ जाना मुनासिद नहीं है गासा ने सिर्फ हमें इन्वाइट किया है अबी चान की आवाज सुनकर तुबा वेगम के कदम थवे ऐसा करे आप आज यहीं रुके हम शाम तक वापस आ जाएंगे मगर अमी मैं भी नहीं तुबा मुनासिद नहीं लगता और तुम कोई छोटी बच्ची तो नहीं जिसे समझाना पड़े ख्याल रखना अपना शाम को चल जा जाएंगे अबी चान तुबा बेगम को सदमे की जदमे छोड़कर बाहर की जानी बढ़ गई बाय शायना मारिया अबरूच काय लबो पर तंजिया मुसकान सजाय शायना का दिल जला कर राक किया था गुसे से दोनों मा बेटी काउच पर बैठी थी आबान बच्चा चुप कर जाओ इधर है ममा मेरा बेटा दो मा के आबान को संभालते हुँ हलकान हो रही थी जिसने रो रोकर मुनता की जान हलक में फसाई थी कभी फीडर उसके मुझ में डालती कभी समरीन बेगमं से संभालती दोनों सांस बहुं इस वक नाग तक आजिस आ चुकी थी लेकिन छोटे नवाब का ना ना कम नहीं हो रहा था क्या हुआ बाबा की जान को क्यों रो रहा है मेरा बच्चा मुंता की गोच से आबान को लिए गाजान ने उसे अपनी बाहों में भरा था गाजान की आवा सुनकर मुंता ने तीखी नजर गाजान पडाली जो ना जाने सुबा से कहां गायत था ख्याल आक है आपको खालीज बीवियों के अंदास में कहती हो गाजान को मस्कुराने पर मजबूर कर गी गाजान कहां थे आप कुछ ख्याल है कि मुंता अके ली चोटे से बेवी को कैसे समभा लेगी समरीज बेगम ने भी कोया गाजान की किलास लेना जरूरी समझा इसकी नानी नाना मामू मामी और दादी मिलकर समभा लेंगे गाजान के पिछे जूबिया बेगम की आवास सुनकर मुंता की आँके हैरत से फैली अम्मी आप सब यहां मुंता सब को देखकर हैरान हुई थी सब के हाथ में छोटे नावा बाबान के लिए स्पेशल गिफ्ट थे अशर के हाथ में एक बड़ा सा टेड़ी था और सबसे अलग था रख वही खड़ा था मारिया तुम भी मुंता की हरत दीदनी थी हुनैन बेबी भी आया है मुंता फोरण बैट से उतर के मारिया की करीबा आये हुनैन को गोट में लिया जो मारिया की गोट में मचल रहा था सबसे मिलती वाच खुशी से पागल हो रही थी इतनी अच्छे सरप्राइस के उसे उमीद नहीं थी हैंक्यू अशर मुंता ने मुस्करा कर उसके हाथ से डेडी लिये कोया तकल्लक की दिवार गिराई थी खुशीयों ने अगर उसकी जिंदगी में दुस्ताग दी थी तो वो भी दिल दिमाग में कोई पुरानी याद नहीं रखना चाती थी यह देखे बाबा की गोद चाहिए थी उसे देखे कैसे खामुश हो गया गाजान की गोद में पुरसुकून साबान देखकर मुंता ने गाजान को घुरी से नौज दे वो गाजान के करीब आई आप भी तो उन बाहों में पुरसुकून महसूस करती है बीवी धीमे से लहटे में कहकर इसने हल्की सी आप मेंची सबकी मौदूद की मुंता कुछ कह नहीं पाई मुंता मैं सगोर कर रहेगी अमी आप लोग बैठे मैं बस आती हूँ मुंता कहकर आगे बड़ी थी नहीं आबान को लेती बाहर की जानी बड़ी क्या हुआ कहां जा रहे हैं आप मुंता इन्हें पुकारती रहे के लेकिन सब भूम से जा चुके थे बीवी बीवी मेरी नादान बीवी सबर का दामन थामे उधर ही है बस आपके लिए छोटा सा सर्प्राइज है दूरी लौाजमात मौजूद थे ये सब बस हाथ की सफाई है धीरे से करीब होकर इसनी मुंता की नाप को हिलका सा छुआ मुंता की पल के लर्जी जल्जी से रेडी हो जाए सब आपका वेट कर रहे है पालो की आवारा लटो को कान की पिछे उड़ास कर वो पीछे हटा और मुंता को हिजायत देता कमरे से निकलता चला गया हमेशा की तरहा गाजान के फिएरेट रेड काउन के साथ सजी सौरी मुंता का गाजान का हाथ थामे सीड़ियों पर ही थमी लाउंज की हालत यक्सर मुक्तलिफ थी मुक्तलिफ लाइट्स बलून से सजा लाउंज बकाय नूर बना हुआ था गाजान ये सब क्या मुझे इतना खुबसरत गिफ्ट देने के लिए छोटा सा सर्प्राइस गाजान के लिए मुन्तहा के हाथ पर दबाव डाल कर कहता हो से धामे नीचे के जानी बढ़ा जहां आबान खुबसरत से बेबी ड्रेस में मलबूस नानी की कोद में पुरसुकून नीन के मज़े लोट रहा था अगाजान मुन्तहा अगाजान को देखकर उनके जानी बाई और उनके सीने से लगी थी मेरा बच्चा माथा चुमिय उन्होंने मुन्तहा को सुकून पराहम किया लेडिस एंड प्यारे प्यारे जेंटलमें ये चोटा सा सर्प्राइस मेरी बीवी का मुझे दुनिया की सबसे बड़ी खुशी देने के लिए है थैंक्स मुन्तहा गाजान मेरी लाइफ में आने के लिए मुझे इतना प्रेशियस गिफ्ट देने के लिए मेरी लाइफ मुकमल करने के लिए गाजान की पुरकशिश आवा सुनकर منتحہ مسکرائی تھی غازان کا بڑا ہاتھ دیکھ کر وہ گاؤن سنبھال تھی غازان کے پاس آئی جو ایک ٹیبل کے پاس کھڑا تھا جس پر تین منزلہ بیوی کیک موجود تھا ایک جانب آبان کو پکڑے منتحہ کا ہاتھ تھامے تعلیہ کی گنج میں اس نے کیک کٹ کیا एक دم میوزک کی آواز لاؤنج میں گنجی تھی یہ دل لایا ہے بہار اپنوں کا پیان کیا کہنا منتحہ کا ہاتھ ہلکا سا تھام کر گول گھوماتا غازان صدی کی منتحہ سلطان کو اس وقت دنیا کا سب سے خوبصورت مرد لگ رہا تھا جس نے گم کو اس کی زندگی سے نکال کر خوشیوں کے انوکے رنگ پھر دیئے تھے سب کے مسکراتے چہرے منتحہ کے چہرے پر بھی خوشی کا باز بن گئے تھے جنہی محبت سے بھرپورت نظر اس نے غازان پر ڈالی تھی جسے نظروں ہی نظروں میں غازان کو محبت کا پیام دے رہی ہو جواب انو غیرہ مسکراتا غازان صدی کی منتحہ سلطان کو بھی نہ بولی سمجھ چکا تھا والی کے ساتھ کھیلتا حاشر جویریہ کی جانبی متوجہ تھا جو مختلف چیزیں ادھا ادھا پٹکتی اپنی خولن ان بے جان چیزوں پر نکال رہی تھی چند دینوں سے جویریہ کا اکھڑ اکھڑا رویہ وہ نوٹ کر رہا تھا جویریہ کیا ہوا ہے ایسے بھیہر کیوں کر رہی ہو ہاتھ پکڑ کر اس نے جویریہ کو اپنی پاد بٹھایا کچھ نہیں آپ کو کیا فرق پڑتا ہے جویریہ اکدام تڑک کر بولی مجھے کیوں فرق نہیں پڑے گا بتاؤں کیا ہوا ہے حاشر آپ کو تحساس نہیں ہے لیکن مجھے اپنے بچے کی بہت فکر ہے جویریہ پوراں متے پر آئی مجھے میرے بچے کی سیکیورٹی چاہیے جویریہ کی آواز کی انچائی سے زیادہ لہجے میں بے اعتباری سن کر حاشر دنگ رہ گیا دو سال ہو چکے ہماری شادی کو ایک بھی اعتبار کی کڑی میرے ہاتھ میں نہیں ہے جب آپ کا دل چاہاں دھتکار دیا جب دل چاہاں اپنا لیا فالتو شہ سمجھ رکھا ہے مجھے جاداد میں اپنا حق چاہیے بے شک اسے آپ میری خودگرزی سمجھے یا پھر بے اعتباری لیکن آپ مجھے آپ پر اعتبار بلکل نہیں ہے کل کو نہ جانے کیا حالات ہو اور آپ کی فیملی مجھے چھوڑنے کا کہے تاہ آپ مجھے چھوڑنے میں ایک منٹ نہیں لگائیں گے اس وقت میں کیا کروں گی بولے حاشر خاموش کیوں ہیں مجھے ولی کے لیے اور اپنی لیے سیکیورٹی چاہیے بتائیں آپ دیں گے اتنی بہتباری کیوں ہو رہی ہے تمہیں حاشر کو لہجہ بھی ایک دم تیکھا ہوا پہلے تو کبھی تم نے ایسی کوئی ڈیمانڈ نہیں کی اور اہی بات تمہیں چھوڑنے کی تو وہ شاید کبھی ممکن نہیں ہے حاشر اتنی بڑی بڑی باتیں کرنے نہیں کرتے ان دو سالوں میں آپ کو میں اچھی طرح جان چکی ہوں کسی ایک وعدے پر بھی آپ کھرے نہیں اتر پائیں بہرحال مجھے جائدات میں سے اپنی لیے ایک الگ حصہ چاہیے مجھے ولی کے لیے سیکیورٹی چاہیے عام سے لہجے میں کہہ کر وہ کارٹ میں لیٹے ولی کی جانب متوجہی حاشر ایک دم کاؤچ پر بیٹھا یعنی اس حد تک بے اعتباری تھی کہ اس کا اپنی جانب راگیب ہونا بھی بھول چکی تھی اس کی نو ماہ کی وفاؤ کو وہ دولت کے ذریعے تول رہی تھی اگر آپ کو مجھ سے محبت ہے تو آپ کو فیصلہ کرنا ہی ہوگا اپنی محبت کو ثابت کرنا چاہتے تو میرے نام جائدات کا کچھ حصہ کر دیجئے جویرہ کلہجہ انداز حاشر علی کو یہ احساس دلوا چکا تھا کہ وہ اپنی زد پر آٹ چکی ہے اس کی محبت کو شاید اب اسے ضرورت نہیں تھی ٹھیک ہے کل پیپرز ریڈی ہو جائیں گی تم سائن کر دینا سنگین انداز میں کہہ کر وہ کمرے سے نکلتا چلا گیا حاشر کے جاتے ہی جویرہ کارٹ موجود والی سے دور ہوئی اور بیٹ پر لیٹی چہرے پر شیطانی مسکرات نمودار ہوئی تھی اپنے پلین پر اتنی زلدی کامیابی پر جویرہ خوشی سے پاگل ہو رہی تھی گازان اس کے ہاتھ کتنے پیارے ہیں آبان کے نھنے نھنے ہاتھ چومتی وہ خوشی سے چہکی جی بہت پیارے ہیں مگر میری بیوی سے کم منتعہ کے نرم و ملائم ہاتھ پر رمز پکھرتے اس نے دھیمے سے کہا اوف گازان آپ میرے ہاتھوں کا مقابلہ ایک بچے سے کر رہے ہیں مقابلہ نہیں ہے میں نے بس عام بات کی ہے آپ کے ہاتھ پیارے ہیں توہیں گازان نے باقاعدہ مو بنایا گازان آپ جیلس ہو رہے ہیں دیکھیں آپ کے نوز ریڈ ہو رہی ہے گال کیسے ریڈ ہو رہے ہیں گازان کے گال کھشتی ہو زور سے کہکا لگا گئی گازان نے فوراں اس کے ہاتھوں کو جکڑا آپ میرے بیٹے سے جیلس ہو رہے ہیں اوف گازان بیوی ہسنا بند کریں اور میں کیوں جیلس ہونے لگا وہ چھوٹا بچہ ہے اس کے ہاتھ بھی چھوٹے ہیں اور پیارے ہیں لیکن آپ تو بڑی ہیں پر ان ہاتھوں سے کافی کام بھی کرتی ہے لیکن یہ بھی پھر بھی نرمو ملائے میں اس لیے یہی زیادہ پیارے ہوئے لب زدہ کرتے اس نے منتح کی ہتیلی پر لب رکھے ویری فنی گازان آپ مانے یا نہ مانے آپ جیلس ہو رہے ہیں وہ چھوٹیا بہت شور کر رہی تھی اس لیے اتار دیں گازان نے اس کا ہاتھ تم چھوڑا تو چند چھوٹیا تو ہاتھ میں پہنے رکھتی کیا آپ بھی آپ کو ان کی عادت نہیں ہوئی ایسا نہیں ہے گازان بس وہ بہت الجن دے رہی تھی کیا مطلب گازان نے اس کی کلائے کو دیکھا جو ہلکی سکھ ہو رہی تھی یہ ان چھوٹیوں کی وجہ سے ہوئی ہے اب روچ کائس نے منتح سے پوچھا جی منتح نے سر ہلایا what آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا اگر آپ کو وہ لگ رہی تھی تو آپ نے اسی ٹائم کیوں نہیں بتایا اگر زیادہ نقصان کا باز بنتی پھر انہیں ہاتھ سے جدہ کرتی گازان ایک طم چلایا relax گازان آپ اتنا overreact کیوں کر رہے ذرا سا ٹھیک ہو جائے گا بیوی کیسے ٹھیک ہوگا جب تک آپ کچھ لگائے گی نہیں تو کیسے ٹھیک ہوگا کیونکہ میں oignment لگاتا ہوں گازان تیزی سے اٹھا تھا اور side draw سے oignment نکالی تھی ڈریسنگ پر بکھری چوڑیوں پر اس کی نظر گئی oignment چھوڑ کر اس نے وہ چوڑیا اٹھائی تھی اور انہیں ڈرزبن کی نظر کیا گازان منتح بے ساختہ چلائے گازان چوڑیا کیوں فیکی یہ کیا کیا آپ نے میں انہیں سمال لیتی لیکن پہنتی نہیں آپ نے کیوں پھیکی کیوں کر کیوں کہ یہ میری بیوی کو تقلیب دے چکی تھی اور جو چیز میری بیوی کو تقلیب دے میں اسے خود سے دور کر دیتا ہوں گازان پر چوڑیاں منتحہ وہاں سے ہوئی وہ چوڑیاں گازان اسپیشل اس کے لیے لائے تھا اور آج خودی اسے فینک چکا تھا مجھ سے زیادہ اہم نہیں تھی اس کا ہاتھ تھامکر آئنمنٹ لگاتا وہ اسے خاموش کروا گیا میری وفاداری کا مجھے یہ سیلہ ملے گا مجھے اندازہ نہیں تھا جویریا کو محض پیسے سے محبت ہے ایک مرتبہ بھی اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے دھن دولت کے بجائے میرا بھی ساتھ چاہیی کاش ایک بار تو جویریا تم نے کہا ہوتا ساری دولت تمہارے قدموں میں کر دیتا چاہید میرے گئے گناہوں کا ہی سلہ ہے جویریا جو مجھے تم جیسی دولت کی پچاری عورت کا ساتھ ملا چیئر سے ٹیک لگائے وہ ہاتھ کی مٹھی بنا کر نو پر رکھے جویریا کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا لیکن اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ ہمدانی ایمپائر کبھی بھی جویریا کے نام نہیں کرے گا دفتان اس کی نظر فون کے جانب گئی کچھ سوچ کر اس نے عریبہ کو اندر آنے کو کہا مس عریبہ ایک پیپر سٹیڈی کروا جس میں میرے فلیٹ اور سائٹ پر موجود دو پلوٹ کے بارے میں لکھوا لیجے گا عریبہ کے اندر آتے اس نے عریبہ کھڑایا دی پر سر کس لیے مس عریبہ جتنا کہا ہے اتنا کیجئے اپنی بے دہانی میں عریبہ کا سوال ہی نہیں سمجھ پایا سر آپ سمجھ نہیں پیپر میں نیم کس کا لکھوانا ہے جویریہ کا حاشر جواب دے کر سامنے موجود فائلز کے جانے متوجہ ہوا عریبہ کی آنکھیں حیرت سے کھلی عریبہ کوئی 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 اندازہ ہو چکا تھا کہ جویریہ اچھی لڑکی نہیں اس دن کی ملاقہ تو اب تک نہیں بھول پائی تھی اس نے حاشر کو بتانا چاہا لیکن وہ محض سوچ کر گئی میس عریبہ کون سے مراقبے میں چلی گئی ہیں اوکی جائیں اور پیپرز ریڈی کروائیں عریبہ کو جانے کا اشارہ دے کر وہ فائل کی نے عبرو اچھکا کر حاشر کی جانے دیکھا تمہیں اپنے کام سے مطلب ہونا چاہیے اس چیز سے تمہارا کوئی تعلق نہیں کیوں کام کتنے وقت میں مکمل ہوا سپارٹ انداز میں کہ اس نے پیپرز کی جانے پیشارہ کیا حاشر آپ ایسے بھی ہے کیوں کر رہے آپ کی سمجھ رہے کہ میں نے آپ کی دولت کو حاصل کرنے کی لئے یہ کیا ہے جویریا کی نوٹنگ کی شروع ہو چکی تھی جویریا خضور بات نہیں سائن کرو باقی کاروائی بھی مکمل کرنی ہے حاشر کا جواب سن کر وہ خاموش ہوئی پیپرز کی جانے جانے اعتبار ہوتا تو تم کبھی یہ حرکت نہ کرتی تمہاری دو سال کی وفش اوری کچھرے میں چلی گئی اب تم جو بھی کہو مجھے بھی تم پر اعتبار نہیں رہا اور تمہاری ان ہمدردانہ باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا اس کے ہر جھٹک کر وہ کمرے سے نکلتا چلا گیا ہم فرق فرق پڑ بھی کسی رہا ہے بس چند دن ہیں دکھا لو اپنی اکر پھر رہنا پشتار میں کہ میں کس لڑکی پر اعتبار کرتا رہا ہوں مجھے آواز میں کہکہ لگاتی وہ دوبارہ فائز تھان چکی تھی ڈاکی کی کاروائی مکمل کروا کر اس نے پیپر جویریہ کو واپس دے دیئے تھے انہیں سمال کر رکھ لینا کہیں پھر کوئی نئی بے اعتباری انہیں پریشان نہ کر دے پیپر دیتے وے پیپر تنزیہ کرنا نہیں بھولا تھا جویریہ بینا کچھ کہیں پیپر کو علماری میں رکھ چکی تھی پیہز کر کے وہ اپنا بنا بنایا کام خراب نہیں کرنا چاہتی تھی حاشی سپارٹ انداز میں آفیس کے لئے ریڈی ہوتا ولی کو چنپل محبت دے کر آفیس جا چکا تھا جویریہ نے اس سے ناشتے کا پوچھنا چاہا لیکن محض ایک نظر دیکھ کر باگ بڑھ گیا جاویریہ کو بھی اب اس کی پروا نہیں تھی جمیل میری بات سن پیپرز کا کام مکمل ہو چکا ہے اس نے جو پلوٹ میرے نام کیے ہیں انہیں تو بیچ اس کی اس تمام رقب میرے اکاؤن میں جمع کروا دینا حاشیر دو دن میں نہیں ہوگا اب کوئی خریدار ہمیں ملے گا بھی نہیں اس کا مطلب مجھے کچھ اور دن اس حاشیر کو برداشت کرنا ہوگا جویریہ کی ماتھے کی تیوری چڑی دن نہیں جیا مہینے بھی لگ سکتے ہیں خیر میں کوئی خریدار ڈھونتا ہوں اگر تو جلدبازی کرے گی تو اس حاشیر کو شک ہو جائے گا تو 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 ہتیلو پر سلسو جمان چاہ رہی اگر جلدبازی کی تو بنا بنایا کھیل بگڑ جائے گا تو بس ابھی اس حاشیر کا اعتماد مزید جد جب تک وہ ہمارے کعبوں میں رہے گا کام آسان رہے گا جمیل جو بھی کرنا ہے بس جلدی کرو میں مزید یہاں نہیں رکھ سکتی جویل جلدی ہی کروں گا اتنی آفت کیوں مچا رہی چل اب فون بن کر جمیل جھنجل آیا تھا جویل نے فون بیٹ پر پٹکا کاش ہمدان یہاں موجود ہوتا تو تم جیسے منور شخص کی میں مدد کبھی نہیں لیتی لیکن وہ بھی نجانے کہاں چلا گیا ہے بھائی کی محبت کا بھوت حاوی ہو گیا تب ہی تو چلا گیا بلی کے رونے کی آواز سن کر اور تیکھے تیور لیے اس کی جانی بھائی تھی ماریا یہ کیا کہہ رہی ہو شائنہ اور اشر اشر مان گیا سوالات کیا ہوا تم خاموش ہو گئی نہیں ایسا کچھ بھی نہیں منتح نے محض اسے ٹالا گازان کی موجودگی میں کچھ نہیں کہہ پائی تھی تم انگیجمنٹ میں آوگی ماریا کے سوال پر منتح سوچ میں ڈوبی نہیں میں نہیں آوگی گازان اور ماما آبان کے بغیر اداس ہو جاتے ہیں ایک نظر گازان کی جانی بیار کر اس نے زبردستی چہرے پر مسکان سجائے کہا آبان کے ساتھ کھیلتا وہ منتح کے جانی بھی متوجہ تھا دل تو اب بھی اس گھر میں جانے سے گھبراتا تھا شادی کے بعد دو محض جند ایک دو مرتبہ ہی گازان کے ساتھ گئی تھی ماریا اس کی گریز کی وجہ سمجھ چکی تھی اس لئے مزید کچھ نہیں کہا ٹھیک ہے منتح لیکن اگر تم آتی تو سب کو اچھا لگتا ماریا کی منملاح تن کر منتح نے مٹھی بھی چی پھر کبھی آؤں گی ماریا گازان کا لمس ہاتھ پر محسوس کر کہ بکھلائی تھی گازان کی قربت میں اسے بات کرنا مشکل لگ رہا تھا جو اب اس کا ایک ہاتھ تھامی دوسرے ہاتھ سے منتح کا ڈوپٹا کھیچ رہا تھا اوکے ٹھیک ہے میری طرف سے آبان کو پیار کر کر اس نے موبائل بیٹ پر پھینکا اور گازان کے ہاتھ سے اپنا مسکرائیا اوف بیوی کتنا خوبصورت لگ رہے آپ کے لبوں سے میرا نام ہلکا سا گال سہلا کر اس نے منتح کو مزید چڑھایا منتح فوراں ہاتھ جھٹکا اس وقت وہ شدید گسے میں تھی گازان فوراں اس کی گود میں سر رکھ کر لیٹا منتح نے اس کی چالا کی پر آنکھیں پھلائیں باتیں مت بنائیں اوف ماریا سمجھ رہی ہوں گی کہ میں اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی سمجھتی رہیں انہیں بھی تو اس وقت کال نہیں کرنی چاہیے تھی اور آپ کو بات نہیں کرنی چاہیے تھی کیونکہ میرا اور میرا ٹائم ہے بالوں کی لٹکو ہلکا سکھیچ کر اس نے منتحق اپنے روبرو کیا گازان منتحق کی پل کے لرزی اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر دوری قائم کرنا چاہی اپنے سینے پر اس کا ہاتھ محسوس کر کے گازان کی نظروں میں سخت ہی ابری مجھ سے دور ہونا چاہ رہی ہے گازان کے سوال پر منتحق نے گازان کے پنارے پر بیٹھا گازان کیا ہوا آپ ایسے کیوں کر رہے ہیں منتحق فوراں گازان کے برابر بیٹھی بیوی کبھی کبھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ مجھ سے دور ہونا چاہتی ہے بہت سی بات جو مجھ سے چھپا لیتی ہے اور بعض ایسے لگتا ہے کہ آپ بہت سے راست چینے میں دفن کیے ہوئے ہے گازان کے الفاظ دہکتے ہوئے کوئلے منتحہ کو تو الفاظ کوئلے کی معنی نہیں لگے گازان ایسا سوچ کیسے لیا منتحہ فوراں گازان کے قریب ہوئی اور اپنے بازو گازان کے گرف ہائل کیے گازان آج یہ بات کہہ دی آئین دمت کہیے آپ سے دور جانے کا تصور میں کر بھی نہیں سکتی میری موت ہی مجھے آپ سے جدہ کر سکتی باقی بات کو جان بوش کر نظرانداز کر چکی تھی منتحہ گازان نے منتحہ کا ہاتھ جھٹکا سوچ سمجھ کر بولا کرے گمبی لرجو میں کہہ کر اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تو آپ بھی دوبارہ اسی بات مت کیجئے گا منتحہ دوبدو بولی گازان خاموش رہا آپ کو میرا ہاتھ رکھ کر دوری بنانا برا لگا ہے یہ لیجئے منتحہ اکدم گازان کے سینے سے لگی گازان اس کی بے باقی پر حیران ہوا لیکن اس نے جتانا ضروری نہیں سمجھا گازان مجھے کبھی خود سے دور مت کیجئے گا منتحہ سچ میں مر جائے گی آپ پھر تو منتحہ ہے منتحہ کی پہچان گازان ہے آپ سے الگ منتحہ سلطان ایک عام لڑکی بھی نہیں منتحہ کو اپنے آزان کی عادت ہے اور عادت محبت سے زیادہ خطرناک ہے وہ اپنے بازو منتحہ کے گر ڈھائل کر گیا جو پہلے اس کے سینے سے لگی تھی مطلب آپ یہ منتحہ اس کی چالاکی سمجھ چکی تھی بہت تیز ہے آپ شانے پر مکر جڑ کر وہ گازان کو مسکرانے پر مجبور کر گئی اگدم آبان کے رونے کی آواز سن کر منتحہ بکلائی آبان رو رہا ہے گازان بیوی گازان کی چڑھا سن کر منتحہ مسکرائی تھی گازان آپ کا بیٹا آپ کو بتانا چاہ رہا ہے کہ بابا اب آپ کی بیوی پر میرا بھی حق ہے اس پیار میں میں بھی چھریک ہوں آبان کو گود میں اٹھا کر منتحہ نے گازان کو مزید چڑھایا تھا گازان میں سر جھٹک کر رہے گازان منتحہ کی نظروں سے اوجل نہیں رہا تھا یہ کیا کہ رہے ہو اب شایئے آشر اور شائنہ کی منگنی کی خبر ہاشر پر کہر بن کر نازل بھی اب تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا آپ کا فون نہیں آیا تھا شکریہ افزل بتانے کی جی صاحب جی بے دھیانے میں وہ فون کار چکا تھا نہیں پپو میں آپ کو اپنی بھائی کی زندگی تباہ کرنے نہیں دوں گا آپ نے میری نرمی کا بہت ناجائز پیدا اٹھا لیا تو مجھے لگا کہ آپ صدر جائیں گی لیکن نہیں جھٹکے سے سوال کو ignore کر کہ وہ اشرو میں بند ہو چکا تھا کچھ دیر بعد پھر شوکر اور باہر آیا آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر بال سیٹکی خود پر پرفیوم چھڑک کر ایک نظر جویریہ پر ڈال کر دروازے کی جانب بڑھا یک دم رکھ کر اس نے جویریہ کی سی لڑکڑھا تھی جانتا تھا کہ وہ لوگ اس کا آنا اچھا نہیں سمجھیں گے لیکن آج اسے اپنے بھائی کی زندگی برباد ہونے سے بچانی تھی اس کے لئے آج وہ زلیر خوار بھی ہوتا تب بھی اسے پروا نہیں تھی گاری کو باہر کھڑا کیے وہ حویلی کے اندر تاخیل جہاں آج کچھ زیادہ ہی روشنی تھی انداز اپاٹ تھا لیکن دل کی دھڑکن بڑی تھی اپنے الفاظ اب بھی ذہن میں ہتوڑے برسا رہی تھی سمجھ نہیں آرہ تھا کہ کس مو سے گھر والوں کے سامنے جائے لیکن آج اسے ہمت نہیں ہانی نہ ہوں آج موجزہ کر دیں میرے رب سچے دل سے دعا کی اس نے قدم مزید آگے بڑھائیں لاؤنج کے دروازے پر اس کے قدم تھمیں لاؤنج میں فکشن اپنے اروج پر تھا وائی چھرارہ سوٹ میں سجی شائنہ اور اس کے ساتھ بلیک شلوار سوٹ میں ملبوس دونوں سٹیج پر موجود تھے رنگ سرمانی شاید شروع ہی ہونے والی تھی آنکھیں بند کیے اس نے گہری سانس لی رک جائیے ہاشر کی اچھی آواز وہاں موجود تمام نفوس کو ملنے پر مجبور کر گئی ہاشر شائنہ کے نظر دروازے پر موجود ہاشر پر گئی نظر پڑھنے کی دیر تھی کہ شائنہ کا رنگ خطان نا خط تک سفید ہوا یہی حالت بیگم کی ہوئی جو ریٹ ساری میں سجی سوری اسٹیٹ کے پاس موجود تھی اکہ دکہ مہمان تھے جو اردگرد شاید فنکشن سادگی سے رکھا گیا تھا ہاشر میں چال جانی ایک تک دم سادے کھڑے تھے گویا سب کو ساپ سونگ گیا تھا ہاشر کے یہاں آنے کی امید کسی کو نہیں تھی ہاشر کی خامشن نے مزید غصہ دلیا ہاشر علی ہم پوچھ رہے کیا آپ یہاں کیا کر رہے اور کس حق سے یہاں موجود ہے ابھی کی ابھی نکل ہی ہمارے گھر سے ہمارا آپ کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں اگر جان دروازے کی دیزے سے وہ طوبہ ویگم کی جان بھائی جن کی حالت بھی چھائنا سے علم نہیں تھی پھر آپ یہاں کیا کرنے آئے ہیں سلمان علی ہمدانی کی آواز سن کر ہاشر نے اپنے بابا کی جان دیکھا دل جہاں کہ ان کے گلے لگ جائے لیکن شاید ممکن نہیں تھا آپ کو ایک اجنبی ہی سمجھ لیجئے لیکن پلیز میری بات سن لیجئے کہ جو بھی آپ کا فیصلہ ہوگا مجھے منظور ہوگا کہیے کیا کہنا چاہتے ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے آفاق نے سکتی سے مٹھیاں بھیجی ہاشر کا چہرہ دیکھ آفاق کزت کا پیمانہ لبریز ہو رہا تھا ماریہ نے ہاتھ تھام کر اسے روکا ایک نظر ماریہ کی جانب ڈال کر وہ روکا تھا آگا جان شائنہ کی منگنی اشر سے نہیں ہو سکتی ہاشر نے کوئی دھماکہ کیا کیا کہہ رہے آپ اور کیوں نہیں ہو سکتی آگا جان بار آواز میں بولے میں بلکل ٹھیک کہہ رہا ہوں آگا جان شائنہ آپ بتائے گی یہ نیک کام میں ہی کر ایک نظر شائنہ کو دیکھ اس نے تنظیہ انداز میں کہا ممی شائنہ من منائی تو بابیگم نے ان کا ہاتھ دبایا چلو ٹھیک ہے یہ نیک کام میں ہی کرتا ہوں ہاشر کی آواز نے شائنہ کی جان خوشک شائنہ نے توبا ویگم کا ہاتھ تھامار خود کو ان کے پیچھے چھپایا یہ کیا کہ رہے ہیں توبا بتاؤ آگا جان نے توبا ویگم کی جان دیکھا آگا جان نہ جان کیا آل فال بول رہا ہے یہ لڑکا ایسا کچھ نہیں چک ایک دم چک جھوٹ من بولیے آج آپ کا سب کے سامنے آ کر رہے گ فپو ہاشر کے آواز گویا سور کی مانین تھی آگا جان وہ تصویریں تو آپ کو یاد ہی ہوں جس میں منتحر اشر ہاشر نے لب بھیچے وہ تصویریں لینے والی آپ کی لاتنی نوازی شائنہ تھی ایک دھما کا تھا جو ہاشر نے تمام نفوس پر کیا ایک دم لاؤنج میں خاموش ہی چھائی تھی بولنے کو جیسے کچھ بچا ہی نہیں یہ کیا کہ رہے ہو تم ہاشر زوبیہ بیگم کی آواز نے سب کو چونکایا جی جی چچی جان یہی سچ ہے اپنی نفرت اور نامے میں بھول گیا تھا کہ سچ کو جان ہی نہیں پایا نظری جھکائے اس نے ضد کیا پورا سچ بتائے ہمیں ہاشر ہم آپ کی بات پر کیسے یقین کر لیں آگجان کے سوال پر وہ شائنہ کی جان بڑھا ارابازوں سے پکڑ کر اسے آگجان کے روبر اولایا ایک چی کے ساتھ شائنہ اس کے ساتھ کھشتی چلی آئی بولو بولو سر بولو شائنہ بلکل سچ ایک لفظ بھی چھوٹ کہ ہوا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا ممی شائنہ ٹھیکی تھی ہاشر چھوڑو اسے تو بابیگم چلائی حپو آپ بچ میں مت آئے بولو شائنہ ہاشر کی لال انگارہ آنکھے دیکھ سہمی اشر کی حالت گویا کیونکہ میں ہاشر کو پسند کرتی تھی روتے ہوئے اس نے سچائی سب کے گوش گزار کی سچائی سنتے ہی وہاں موجود تمام نفوس پر گویا ایک دھماکہ ہوا تھا ایک دم ہاشر نے اس کی بازو کو چھوڑا بے ساختہ وہ زمین بوس ہوئی تھی آگا جان میں ہی اکل کا شخص جو ان جھوٹی تصویروں پر یقین کر بٹھا تھا میں ہی وہ ظالم شخص تھا جس نے منتحہ کا اعتبار نہیں کیا لیکن آگا جان مجھے بھڑکانے والا کوئی اور نہیں آپ کی یہی بیٹی تھی انہوں نے چچی کے بارے میں غلط سچائی مجھے بتائی تھی انہوں نے نفرت کا بیچ میرے دل میں بھویا کہ میں نفرت کی حد ہر پار کر گیا کاش آگا جان من کا یقین نہ مجھے ملال میں ہی جی نہ تا کہ مجھے حساس ندامت تا عمر رہے کہ میں کیا کھو چکا ہوں پل پل کی تخلیف میرے لئے سب سے بڑی ہے آگا جان اجازت دیجئے وزید یہاں رکھنے کے قابل نہیں کیونکہ یہ دہلیس بہت پہلے میرے لئے حرام ہو بے ساختہ بلک کر روئی تھی ماریہ کے سر پر ہلکا سا ہاتھ رکھ کر ہنین کو اس کی گود میں دی وہ دروازے کے جانب بڑھ گیا کسی میں بھی ہمت باقی نہیں تھی اس کو روک سکے صدمے ہی ایسا گہرا تھا کہ کسی کے زمان اسے روک ہی نہیں پائی بینا پیچھے دیکھے آنکھیں میچے درد سے اٹے قیامت آئی تھی اور ایسی قیامت آئی تھی کہ سب کے اصل چہرے سامنے آئی تھی آگا جان اشر بھی تیزی سے آگے بڑھا اور ان کے قدموں میں بیٹھا تھا آگا جان میری طرف دیکھے میری طرف دیکھے آگا جان شاید میری پرورش میں ہی کوئی کمی رہ گئی تھی توبہ بیٹا کہ آپ نے یہ غلیظ حرکت کی آگا جان کے الفاظ چابق کی مانی تھے قدموں پر کھڑا رہنا توبہ بیگم کے لئے مشکل ہو چکا تھا زمین پر گری شائنہ بے بسی کی انتہا پر تھی توبہ کی ماں یہ کون سے گناہوں کی سزا ملی ہے کہ توبہ جیسی بیٹی ہمارے گھر پیدا ہو گئی لوگ تو بیٹوں کو کہتے ہیں کہ وہ خودگرز ہوتے ہیں لیکن یہاں ہماری اپنی بیٹی خودگرز کی حد پار کر گئی کیا بگاڑا تھا منتہار زوبیا بیٹی نے جو اس نے ایسا کیا درد سے اٹھا لہجہ توبہ بیگم کو برچی کی مانی لگا کاش ہماری کوئی بیٹی ہی نہ ہوتی کم از کم آج یہ نوبت تو نہ آتی توبہ بیٹا خدا کے لئے چلی جاؤ یہاں سے اور دوبارہ اس گھر میں قدم مت رکھنا اور کوشش کرنا کہ تمہارے شوہر کو اور تمہاری بیٹی کی حقیقت تمہاری اور تمہاری بیٹی کی حقیقت بتانا چلیں ورنہ وہ اسے بھی مو دکھانے کی قابل نہیں رہوگی آگا جان توبہ بیگم یک دم بلکی تھی نہیں توبہ کوئی آگا جان نہیں ہر رشتہ کھو دیا حاشر تو بچہ تھا لیکن تم تو ایک سمجھدار عورت اور ایک بیٹی کی ماں تھی خیر ہم اگر تمہیں مزید کچھ کہیں گے تو اپنے الفاظ ہی ضائع کریں گے اس لئے اپنی بیٹی کو لے کر یہاں سے چلی جاؤ معافی مانگنے کا تو سوال بھی مر کرنا بینہ اس کی جانت دیکھیں آگا جان گیل گیر لہجے میں بولے تھے توبہ بیگم نے سب کی جانت امید بھری نظروں سے دیکھا تھا لیکن آج ایک بھی گھر کا فرد ان کی جانت نہیں دیکھ رہا تھا کوئی ہاتھ بڑھا کر انہیں روکنے والا نہیں تھا شائنہ کو تھامے وہ بہتے آنسوں کے سن حویلی سے نکلتی چلے گئی خوشیوں سمہکتی حویلی پر ایک بار پھر غم کے گہرے بادل چھا گئے تھے سب کے وہمہ گمان میں بھی نہیں تھا یہ گلیز حرکت اور ساری پلیننگ کی پیچھے توبہ بیگم کا ہاتھ تھا باقی گھر کی حالت ایک جانب جو صدمہ اشر کی ذات کو لگا تھا اس کی بھرپائی ممکن نہیں تھی سچے دل سے اس نے شائنہ کو چاہا تھا لیکن وہی گنہگار نکلے گی ایسا اشر کے وہمہ گمان میں بھی نہیں تھا لیکن ایک سکون اس کی ذات کو ہوا تھا کہ اس کے اوپر سے بہتان ہٹ چکا تھا منتحہ پر لگا الزام ہٹ چکا تھا اپنی محبت بے شک وہ نہیں حاصل کر پایا اور شاید اب کبھی محبت پر اعتبار بھی نہ کرتا لیکن کم از کم اپنی نظروں میں تو وہ آباد ہو چکا تھا انسان کا بہت چھڑ گیا تھا یہی کم از کم پر سکونی کا باز تھا آگا چان میں نے طوبہ کو ماف کیا آگا چان کیونکہ میری بچی اپنے گھر میں خوش مطمئن ہے تو میں کیوں ناشکری کروں ہاں یہ ملال ضرور ہے کہ میری بچی نے نا جانے طوبہ کا کون سا نقصان کیا تھا جو وہ اس حد تک نشمنی نبھا گئی افسوس کے ساتھ کہتی وہ سب کی آنکھیں نم کر گئی میں جانتی تھی زوبیہ بہو کہ آپ کا ظرف بہت بڑا ہے لیکن اتنا زیادہ ہوگا اس بات کا مجھے اندازہ نہیں تھا مجھے فقر ہے زوبیہ کہ آپ ہماری بہو ہے آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو اب تک نا جانے کتنی بددوائیں کو اس نے طوبہ کی ساتھ کو دے چکا ہوتا بہرحال طوبہ بیٹی جو کلتی اور گناہ کر گئی ہے اس کی تاؤمت تلافی ممکن نہیں ہے ہو سکے تو ایک دم ابی جان نے ندامت سے سر ڈھکا کر بات ادھوری چھوڑ دی ابی جان میں ماف کر چکی ہوں اب آپ شرمندہ مت کریں اور ہاں آج کے بعد اس بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی ان کے ہاتھ تھامتی زوبیہ نے مان بھرے انداز میں کہا سلطان علی دور بیٹھے رشک سے اپنی شریک حیات کو دیکھ رہے تھے جنہوں نے اپنی سمجھداری خوش اقلاقی اور وفا شاری سے اپنا گھر جنت کی معنی بنا دیا تھا ماریا کی دی گئی اطلاع نے منطحہ کے چہرے پر ایک طلق مسکرہات بکھیری تھی میں جانتی تھی ماریا کہ ایک کام شائنہ کا ہی ہے وہ تصویر لینے والا کوئی اور نہیں شائنہ ہی ہے کیونکہ اس وقت گھر میں شائنہ کے علاوہ کوئی نہیں تھا جو یہ غلیظ حرکت کرتا منطحہ تم سچ جانتی تھی تو تم نے سچائی سب کو کیوں نہیں بتائی ماریا کی حیرت یقینی تھی اگر میں اس روز کوئی صفائی دیتی تو یہ بھی الزام مجھ پر آتا کہ میں بے بنیاد الزام لگا رہی ہوں مجھے اللہ کی ذات پر خود سے زیادہ یقین تھا کہ ایک دن یہ سچائے خود سامنے آئے گی اور رہ گیا تمہارا بھائی اس کے ردعمل کے بارے میں مجھے ایک لفظ بھی نہیں جانا کیونکہ میں اپنی زندگی میں مطمئن اور بہت خوش ہوں مجھے لگتا ہے آج میں اللہ پاک کے سامنے سر خروع ہوئی ہوں میری دعائیں قبول ہو چکی ہے منتحہ نے گویا اس سے باور کروایا کہ وہ حاشر کے بارے میں کچھ نہیں سننا چاہتی ماریا بھی کچھ بول نہیں پائی تھی اس کی خاموشی کو ختم کرنے کے لئے منتحہ نے مزید بات شروع کی ماریا میں نماز پڑھ لوں پھر وقت باقی نہیں رہ گا ہنین کو میری جانے سے پیان کرنا الویدائے کلمات ادا کر کے اس نے فون رکھا تھا اور ایک پیار بھری نظر آبان پر ڈال کر وضو کرنے بڑھ گئی سجدہ شکر اس پر گویا واجب ہو گیا تھا جاتے وقت کا سفر جتنا کٹھن تھا آتے وقت وہ مزید دشوار ہو گیا تھا ایک بار تو دلچہا کہ اگٹان کے گلے لگ جائے لیکن شاید اس کا گناہ ایسا تھا کہ یہ بیک تیاری والی حرکت کر ہی نہیں سکتا تھا بظاہر سخت بن کر وہ کہے آیا تھا لیکن دل اندر سے درد سے اٹا ہوا تھا اپنی حالت آج پھر دل میں دبائے وہ بظاہر نورمل تھا جاویریہ کے ساتھ چر لہا بات چیت کرتا وہ رکھ مول کا لیٹ چکا تھا بیٹ کے ساتھ ٹیک لگائے وہ حاشر کوئی گھور رہی تھی جاویریہ کو کچھ اندازہ ہو رہا تھا کہ جیسے حاشر اس پر شک کرنے لگا ہے اس کا جاتے وقت امی کی طرف جانے سے روکنا جاویریہ کو باور کروا گیا تھا سوچتے سوچتے وہ بھی آنکھیں مون گئی اگلے کچھ دن شاید جاویریہ کی مشکل ہونے والے تھے جیا خریدار مل گیا خوشی کی قبر سنکر جاویریہ کا چہرہ بھی چمکا what تو سچ کہہ رہا ہے جمی کب تک کام بن جائے گا میں مزید انتظار نہیں کر سکتی مجھ سے نہیں رہا جا رہا تنگ آگئی ہوں اس آدمی سے جلدہ جل کام مکمل کرو اس حاشر صاحب کو نجانے کون سا روک لگ گیا ہے جب سے آیا ہے یا تو ولی کے ساتھ مصروف ہے یا پھر اپنے گم میں مبتل ہے یا پھر تیسرا کام مجھے ہر کام سے روکنا ٹوکنا ہے پچھلے چند دنوں سے حاشر کی پابندیاں جویریہ پر حد درجے بڑھ گئی تھی اور یہی چیز جیا کی جان کو عذاب میں مبتلہ کر رہی تھی اپنی داستہ نے علم سنا کر جویریہ نے گویا دل کی بھڑاس نکالی ٹھک کر جا جیا میں تم سے خریدار کی بات کر رہا ہوں اور تم اپنے مسائل سنانے شروع ہو گئی ہو جویریہ کی کرخت آواز سن کر جویریہ کا ٹھہرا زب سے لال ہوا اچھا بولو کیا کہہ رہے تھے خریدار میں ٹھکا ہے کل تمہیں ہر حال میں آنا ہوگا ورنہ یہ نہ ہو وہ بھی ہاتھ سے نکل جائے کل جویریہ اگدم سوچ مجھو بھی ہاں کل ہی آنا اور کوئی بہانہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے آ جاؤں گی دات پیس کرز نے گویا احسان کیا کیا کروں اگر حاشر کو بتایا تو وہ پھر منع کرے گے اگر بنا بتایا گئی تو اب بھی کوئی نہ کوئی مشکل ہو جائے گی اور اس مسئبت کو کہاں چھوڑ کر جاؤں ولی کو تلک نظروں سے دیکھتی وہ کچھ سے مخاطب تھی خان سمہ ہاں وہ سمال لے کی اپنے خیالات کو عملی جامعہ پہناتی وہ وارڈ راپ کے جانی پڑھی اور ایک برانڈڈ سوٹ لے کر واشروم کی جانی بڑھی کوئی دیر میں نقصک سی تیار وہ ولی کو لیے نیچ آئیں بوہ اسے میں نے فیڈر پلا دیا ہے اور اگر اسے دوبارہ بھوک لگے تو پانی کی بوٹن اور فیڈر روم میں ہیں اسے دودھ وغیرہ پلا دیجئے گا بے سوٹ سا ولی اس نے خان سمہ کی گوت میں ڈالا بوہ کو بچہ زیادہ ہی گھری نین میں لگا پر بی بی جی آپ بوہ نے سوالیں نظروں سے اس کے جانے دیکھا میں جا رہی ہوں ایک ضروری کام سے شام تک آ جاؤں گی اور اپنے صاحب کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے سکتی سے وان کرتی اور بیک تھامیں باہر کے جانے بڑھ گئی وات یہ کیا کر رہی ہے آپ نیس عریبہ آپ جانتی ہے آپ کس پر الزام لگا رہی ہے حاشر کے آواز سن کر عریبہ اگرم سہمی تھی سر میں الزام نہیں لگا رہی میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ان کے ساتھ ایک عجیب و قریب حلیوں میں ایک بڑی عمر کا آدمی موجود تھا کیا ثبوت ہے آپ کے پاس ثبوت عریبہ سوچ میں ڈوبی لیکن یہ اگدم اس کے ذہن میں چھماکا ہوا سر یہ پکس میں نے لی تھی حاشر نے اس سے انداز میں اس سے موبائل لیا تصویر دیکھ کر حاشر کے ماتھے کے تیوری چڑھی اس شخص کو وہ اچھی طرح جانتا تھا نکاح والی شامز اس شخص نے ہی سب سے زیادہ وعبال مچایا تھا لیکن جاوریہ اس کے ساتھ مسکرا کر کیوں باتیں کر رہی تھی یہ اس کے فلیٹ کا ہی ایریا تھا حاشر کو شدت سے کسی اہنونی کا احساس ہوا تھا لیسن میس عریبہ آپ اس بات کا ذکر کسی سے مت کیجئے گا سر آپ بے فکر رہیں آپ ہمیشہ میری مدد کی ہے انشاءاللہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا عریبہ کے جواب کو سن کر اس نے میں سر ہی لائیا تھا سر ایک اور بات کہیے میس عریبہ حاشر نے سوالی انداز میں اس کے جانب دیکھا سر آج سے کچھ مہا پہلے میم جاوریہ نے مجھے آپ پر نظر رکھنے کے لئے کہا تھا what حاشر کے ماتے پر بل نمائے ہوئے یہ بات آپ مجھے اب بتا رہی ہے سر میں نے انہیں اسے ٹائم منع کر دیا تھا اور انہیں میں نے آپ کے بارے میں کوئی انفو نہیں دی عریبہ نے فوراں بات مکمل کی اوکے آپ جائیں حاشر نے اسے جانے کا شارہ دے کر خود موبائل اٹھایا hello دوسری جانے سے فون اٹھانے پر فوراں بولا خانسما جویلیا کہا ہے جی جی وہ تو باہر گئی ہے کب سے گئی ہے حاشر نے فوراں پوچھا جی وہ تو آپ کے جاتے ہی چلی گئی تھی اور ولی کہاں آئے جی وہ یہ ہی ہمارے پاس ہے خانسما کا جواب سن کر حاشر کے ماتے پر بل نمائے ہوئے ٹھیک ہے میں بھی گھر آتا ہوں call cut کر کے وہ فوراں باہر کے جانے بڑھا مس عریبہ office سمال لیجے گا عریبہ کو ہدایت دیتا وہ تیزے سے نیچے کے جانے بڑھا موبائل سے اس نے جویلیا کا نمبر ڈائل کیا hello جویلیا حاشر نے اپنا لہجہ normal رکھا کیا ہوا حاشر سب ٹھیک ہے آپ نے اس وقت call کی ہاں وہ ولی کی یاد آ رہی تھی تو سوچا call کر لو اور تم سے بھی بات کر لو ولی کیا کر رہا ہے حاشر کے سوال پر جویلیا کا رنگ فکھ ہوا اس نے سامنے موجود جمیل کی جانے دیکھا جو اپنے سیہ تہرے پر شیطانی مسکرات سجائے جویلیا کا ہاتھ تھام کر بیٹھا تھا وہ سو رہا ہے ابھی کچھ دیر پہلے سولایا ہے اوہ اچھا سو رہا ہے چلو ٹھیک ہے میں بعد میں call کروں گا حاشر نے call cut کر دی موبائل پاکٹ میں رکھا اور تیزی سے گاڑی سٹارٹ کیے رکھ گھر کے جانے موڑا حاشر کو آج کچھ الگ محسوس ہو رہا تھا جویلیا کا حقیقت چھپانا اور جمیل کے ساتھ جانا کسی گہری سازش کا پتہ دے رہے تھے جو میں سوچ رہا ہوں ایسا بالکل بھی نہ ہو اور اگر جویلیا تم جوتی نکلی تو تم ہی میرے ہاتھوں سے کوئی نہیں بچا پائے گا تخیل میں جویلیا کو مخاطب کیے اس نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی حاشر آپ جویلیا کا قدم حاشر کو لاؤنج میں دیکھ کر تھمیں حلق میں گلٹی سی اُبھر کا نیچے ہوئی کہاں سے آ رہی ہو ولی کی جانب دیکھتے اس نے سوال کیا گویا سوال ولی سے کیا گیا ہو ہم میں امی کی طرف سے آ رہی ہوں جویلیا نے ہمیشہ کی طرح جھوٹ کا سہارہ لیا اور ادھہودہ گواہ کو تلاشا لیکن شاید وہ جا چکی تھی اچھا امی کی طرف سے آ رہی ہوں لہجہ عام تھا لیکن جویلیا کو کچھ الگ لگا سوفے سے اٹھ کر ولی کو بیبی کارٹ میں لٹا کر وہ جویلیا کے نزدیک آیا جویلیا نے چند قدم پیچھے لیے تھے اسے کسی انہونی کا احساس شدت سے ہوا آنٹی کے گھر گئی تھی تو ولی کو کیوں نہیں لے کر گئی جویلیا نے بے ساختہ سانس اندر کھیجی گلتی کر چکی تھی وہ ولی کو میں بوا کے پاس چھوڑ کے گئی تھی ہاشر کا قریب آنا اس کے جان ہرکان کر رہا تھا جویلیا کے ہاتھوں میں موجود موبائل سے کنکھیوں کے سنگھ جمیل کا نمبر ڈائل کیا ولی کو بوا کے پاس چھوڑ گئی تھی سرگوشی میں بولتا اور جویلیا کے مزید نزدیک آیا تیزی سے ہاشر کا ہاتھ اٹھا اور جویلیا کے موپر چھاپ چھوڑ گیا جویلیا اردم سائٹ پر جھوکی تھی تھپڑ کی شدہ نے جویلیا کے چودہ طبق روشن کی اسے سمجھ نہیں آ پائے گئے یہ اس کے ساتھ ہوا کیا موپر ہاتھ رکھ کر اس نے کہر بھری نظریں ہاشر کے جانت ڈالی تمہاری اتنی ہمت تم نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا اونچی آواز میں چلنا تھی وہ ہاشر کے کان کے پردوں کو چیر گئی بکواس مت کرو ونہ ایک اور موپر لگا کر ساری اکڑ نکال دوں گا میرے پیچھے کیا گل کھلاتی رہی ہو ہاشر نے اس کے گردن سے بال جکڑے دوسری جانت کال پر موجود جمیل کا شور سنکا کسی گہری انہونی کا حساس ہوا جیا کیا ہوا ہے کیوں بول رہی ہے گن کو اپنی جیب میں چیک کیے وہ بائیت کرو ہاشر کے گھر کے جانت موڑ گیا جیا نے موبائل پر گرفت مضبوط رکھی تھی پرس اس کے ہاتھ سے دور جا گرہ تھا چھوڑو چلیل انسان میرے بال چھوڑو جویریہ دینگم چلنائی تھی والی کو کون سی میڈیسن دی ہے ایک اور دھماکہ اس نے جویریہ پر کیا کون سی میڈیسن آپ کیا کہہ رہے ہیں نجانے جمیل نے اس کی آواز سنی تھی یا نہیں جویریہ کو بس یہی ڈر ستا رہا تھا کاروائی ان کے کافی حد تک مکمل ہو چکی تھی رکم بھی بینک اکاؤن میں ٹرانسفر ہو چکی تھی کلی وہ یہاں سے نکلنے والی تھی لیکن ہاشر کے ہاتھوں وہ آج ہی پکڑی گئی تھی یہی اس کی کمبختی تھی تمہیں میں بتاتا ہوں کہ تم نے کون سی میڈیسن دی ہے اتنی کٹھو اتنی ظالم تم کیسے بن گئی شرم سے ڈوب مٹ چاہیے اپنے بچے کو نین کی دو پلاتی رہی ہو پالو پر گرفت اب بھی سخت تھی اکدم ہو سی لیے اوپر کی جانی بڑھا چھوڑو ہاشر ورنہ میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گی چھوڑو مجھے جویرے کے چکھنے چھلانے کو نظر انداز کی اوپر کی جانی پڑا پہلی سیڑی پر ابھی قدم رکھا ہی تھا جب پیچھے سے کسی نے بھاری چیز اس کے سر پر ماری درد کی تیز لہر حاشر کو اپنے سر موہ سے محض یہی نکلا تھا ظلیل انسان نے حد پار کر دی اچھا جمی تو آ گیا فرنا آج اس گھٹیا شخص نے مجھے مار ڈالنا تھا ناغواری سے بولتی وہ جمی کے نزدیک آئی اے مار سمیٹ جل پھر نکلنا ہے جمی کی کی قسمت اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی یا مقافات عمل تھا جو لوٹ کر اس تک آیا تھا گھٹیا انسان تم کیا سمجھتے تھے تم جیہ کو مار ہوگے اور جیہ مار سہے لگی ناممگین حاشر علی حمدانی میں جیہ ہوں جو مرتی نہیں مار تی ہوں کون ہو تم بھاری بولو نا اب بول کیوں نہیں رہے چہرے پر شیطانی مسکرات سجائے وہ زمین پر بٹھی تھی ولی جانتے ہو کس کا بیٹا ہے پور اسرالیت کے سنگ وہ دھیما سا بولی حاشر کا روان روان جیسے کان بنا نہ جانے کون سی حقیقت آج جیہ اس کے گوش کسار کرنے والی تھی صدیقی ایمپائر کے آنر حمدان صدیقی کا بیٹا ہے اپنے الفاظ سے اس نے گویا حاشر پر دھماکہ کیا حاشر کو آج قیامت کا دن لگا تھا تم سے اچھی تو تو توایف ہے جو اگر رشتہ بھی رکھتی ہے تو دنکے کی چوٹ پر رکھتی ہے یہی الفاظ تھے جو چند سال پہلے اس نے کسی کو کہے تھے اور آج یہی الفاظ اس کے موہ پر تماتے کی طرح لگے تھے دنکے کی چوٹ پر تو دور اس نے تو غلازت کی انتہا کر دی تھی ایک ناجائز بچہ حاشر علی حمدانی کا ناجائز بچہ ولی حمدانی مقافات کے طور پر اسے ملا تھا منتہ سلطان کی عشق کی بدعوہ حاشر علی حمدانی کو بہت پہلے لگ چکی تھی اور ایسی لگی تھی کہ بچاؤ ممکن ہی نہیں کہا تھا بدعوہ نے اپنی حقیقت آج آیا کی تھی یہ حقیقت آج حاشر علی کا سانس روک گئی تھی اس کی خاموشی کو جویریہ نے بے یقین ہی سمجھا تھا لگتا ہے تمہیں یقین نہیں آرہا چلو کچھ حقیقت کی جھلکیاں دکھاتی ہو موبائل کی سکرین روشن کرتی بس کے سامنے کر گئی جہاں حمدان اور جویریہ کی سیاہ کاری کی تصویر پوری طرح آیا تھی حاشر نے بے ساختہ آنکھ میں چھلو تمہیں فلیش بیک کا نظارہ کروا دیتی ہوں آدھا سے کہتی وہ اٹھ کر کاؤنش پر ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھی جمیل اب بھی ایک جانت چوکر نہ کھڑا تھا یاد ہے تو مل گیا تھا مجھے شکار میں نے بےہوشی کا اچھا خاصا ناٹک کیا اسی دوران جمی کو اور امی کو میسیج کیا یوں سارا پلین تیار ہو گیا نکاح ہوا اور میں یہاں آگئی تمہارے جانے کے اگلے دن ہی میں دوبارہ ہمدان کے پاس گئی تھی اور پھر یہ سلسلہ چل نکلا اور دیکھو ہمارے پیار ایک مکھوٹا ڈالا ہوا ہے دنیا کے سامنے معصوم بننا اور تنہائی میں شیطانیت دکھانا اس دنیا کا اصول ہے معصوم بن کر یہاں لوگ لوگوں کی ہمدردی حاصل ہوتی ہے اور دیکھو میری معصومیت نے آدھی دنیا کو میرا دیوانہ بنا دیا ان بے وکوفوں میں تم پہلی فہرست میں تھے تم بھی میری معصومیت کے قائل ہو گئے یہ بے وکوف دنیا نہیں جانتی کہ میں ایک ناکن ہوں جو کب ڈس جائے کہ خبر بھی نہ ہو پائے اس دنیا کو اپنے پیچھے لگانا اپنا دیوانہ بنانا اور پھر ڈس کر چھوڑ دینا یہی میرا اصول ہے ہاں تمہیں چھوڑنے میں نے وقت لیا لیکن دیر آیت درست وہ معاورہ تو تم نے سنا ہی ہوگا بس اسی پر آج میں نے عمل کر لیا ایک آنکھ دبا کر اس نے مقابل سے بے بسی کی عالی تصویر بنے ہاشیر کو دیکھا تم تمہارے ساتھ گزرے وقت کو میں کبھی بھول نہیں پاؤں گی کیونکہ تم نے مجھے بہت فائدہ دیا اتنا کہ کوئی شخص نہیں دے پایا ایون ہمدان صدیقی بھی نہیں لیکن اب تم میرے لئے نقصان کا باز بن رہے تھے اور جب نقصان ہونے لگے تو اس چیز کو جڑ سے ہی مٹا دینا چاہے میرا تو یہی ماننا ہے جمعی سے گن لیتے وہ ہاشیر کے قریب آئی آنکھوں میں بے رہیمی اگری ارگن پر گرفت مضبوط ہوئی گود بائی اور گولی کی آواز فیضہ میں گنجی تھی سینہ چیٹی گولی ہاشیر علی ہمدانی کو درد کی آخری حد پر پہنچا گئی اس کی گلے میں اٹکی تھی ولی کی فکر نہ کرنا جلد تمہارے پاس آئے گا آخری نظر ولی کو دیکھتی وہ بیگ اٹھائیں جمعی کو لیے گھر سے نکلتی چلی گئی نجانے ہاشیر علی کی قسمت آگے کیا موڑ لینے والی تھی اس کی خبر فیلحال رب کے سیوہ کسی کو نہیں تھی سرک انگارہ کھلی آنکھوں میں اگر کوئی شبیہ تھی تو روتی کلاتی بددوہ دیتی منتحہ سلطان کی تھی گئی آخری سوچ تھی تکلیف کی انتہا اس کی آنکھوں کو بند کر گئی عشق کی بددوہ لگی ہے صاحب مود بھی جان نہیں لے پائیں گی اوف سر یہ ضروری فائل بھول گئے ان کے سائن بہت ضروری تھے کیبن میں کھڑی عریبہ کی نظر فائل پر گئی جس پر وہ سائن لینے والی تھی لیکن آج کی پریشانی میں وہ بھول چکی تھی جلال سنس کی یہ فائل کی کل صبح ہی اسے سممیٹ کروانی تھی کال کرتی ہوں اپنے خیال کو عملی جامعہ پہناتی اس نے ہاشر کے نمبر پر سنو میں سر کے گھر جا رہی ہوں صبح یہ فائل ہر حال میں جلال سنس کو ہینوور کرنی ہے اپنے کوورکر کو ہدایتی وہ نیچ آئی اور ڈرائیور کے ساتھ ہاشر کے گھر کی جانی بھروانہ ہوئی بعض اوقات وہ ہاشر کے گھر جا چکی تھی اس لئے آج بھی جانا اسے مشکل نہیں لگا تھا ماریا آج ہاشر بہت یاد آ رہا ہے ماریا میرا دل بے سکول ہو رہا ہے مجھے لگ رہا ہے میرا بچہ مسیبت میں ہے فردوس بیگم کو آج دو پہر سے ہی بے چینی لاحق ہو رہی تھی اپنے خیالات کو ماریا کے گوش بزار کرتی ان کے سبر کا پہمانہ چھلکا تھا امی پلیز آہستہ بولے آفاک نے سن لیا تو نہ جانے کیا مسیبت آ جائے ماریا ادگر دیکھتی فوراں امہ کے قریب کس کی تھی جو کچن میں ہی موجود تھی ماریا میں کیا کرو اس دن بھی اس کے دور سے دیکھا اپنے ملال میں وہ اپنی ماں کو ایک نظر نہیں دیکھ پایا مانتی ہوں اس نے گلتی کی تھی اور اسے ملال بھی ہیں لیکن اس ملال میں کم از کم ایک بار تو اپنی ماں کو دیکھتا اپنی ماں کے گلے لگ جاتا بے شک کچھ نہ بولتا لیکن میری جلتی ممتہ پر دو بون پانی تو ڈال دیتا ایک بار بھی اس نے میری طرف نہیں دیکھا کہ اتنا کٹھول ہو چکا ہے آج یہ دل جل رہا ہے بے سکون ہو رہا ہے کہ نہ جانے میرا بچہ کس حال میں ہوگا تمہاری بابا سے میں ذکر بھی نہیں کر سکتی کیونکہ وہ تو ایک لفظ سننے کے روادار نہیں فوٹ فوٹ کر روتی وہ ماریا کے گلے لگی ماریا کے آنسو بھی گال پر بہے تھے کندے پر کسی کا ہاتھ محسوس کر کے فردوس ویگم کی گویا سانس رکی یکدم وہ ماریا سے دور ہوئی اور پیچھے مڑی اپنے پیچھے زوبیا ویگم کو دیکھ کر وہ اکھلائی تیزے سے آنکھیں رگڑی زوبیا کچھ چاہیے کیا ہوا بھابی کچھ بھی نہیں چاہیے بس آپ ایسے خود کو ہلکان مت کریں اور اپنی جذبات کو اپنے اندر مت دبائیں اور آپ آپ کو اپنی غلطی کا حساس ہو چکا ہے ماریا وہ سمجھتا ہے کہ بھائی سے دور ہونا کیا ہوتا ہے کیونکہ اس کی لادلی بہن بھی اس سے دور ہے حالانکہ وہ تو اپنی زندگی میں مطمئن اور خوش ہے لیکن پھر بھی اس کے لئے پریشان رہتا ہے کیونکہ یہ رشتہ ہی ایسا ہے کہ انسان میں اس میں بے اختیار ہو جاتا ہے اور بھابی آپ کا بیٹا تو آپ سے نہ جانے کتنی عرصے سے دور ہے میں سمجھ سکتی ہوں آپ کی تکلیف انشاءاللہ جلد لوٹے کا بھابی پردوس بیگم کیاں سو پوچھتی اور مان بھرے لہجے میں بولی پردوس بیگم نے بے ساختہ ان کے گلے لگی زوبیا تم اتنے بڑے دل کی مالک کیوں ہو کیوں تم عام عورتوں جیسی نہیں ہو کیوں تمہارے دل میں ہمارے لئے نفرت نہیں آسکی میں نے حاشر کو کھویا لیکن تم نے تو اپنی بیٹی کی خوشیاں کھوئی ہیں لیکن پھر بھی تمہارے ماتھے پر ایک شکن تک نہیں آ پائی کیوں ہو تم ایسی زوبیا مجھے آج احساس ہو رہا ہے کہ حاشر نے ایک قیمتی ہرہ گواں دیا زوبیا بیگم محض مسکرائی تھی بھابی پرانی باتیں بھول جائیں اب تو آپ نانی بن گئی ہیں نئے رشتوں کے لئے جیئے اور رہ گیا حاشر انشاءاللہ وہ لوٹ کر ضرور آئے گا میرے لئے یہی کافی ہے کہ اسے اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے اور میں آگا جان کو بھی کہوں گی کہ وہ ایک بار حاشر سے رابطہ کریں اب آپ نے رونا بالکل نہیں ہے ان کے ہاتھ کو دھانتی وہ ان کی پریشانی کافی حد تک کم کر گئی اور ماریا تو ایک دم وہ سنجیدہ ہوئی ماریا جو ہاتھ مسلتی اپنی الفاظ پر شرمیندہ تھی زوبیا کے آواز پر ایک دم ان کے جانے متوجہ ہی جی امی کیا ہوا تم میرے بیٹے کو ذرا سا بھی ٹائم نہیں دیتی اب اپنا بیٹا آ گیا ہے تو میرے بیٹے کو بھول گئی ہو اپنا حلیہ دیکھو کہیں سے بھی تم شادی شدہ لڑکی نہیں لگ رہی کاموں کا اپنے اوپر حاوی کر کے تم بس ماسی بنی فرتی رہتی ہو کل سے نہیں بلکہ آج سے مجھے شادی کے شروع دن والی ماریا چاہی گی ماریا کو اپنے بکھرے سے ہولیے پر شرمندگی محسوس ہوئی اور آفات کے بھی کان کھیچتی ہوں کہ میری بہو کو باہر کیوں نہیں لے کر جاتا مسنوی سنجھجگی سے کہتی ہماریا کو ہسا گئی جی امی آئندہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا تیجی سے ان کے گلے لگی تھی زوبیا ویگم سر پر دشتے شفقت رکھتی اس کی محبت کا مان بڑھا گئی جمیل صاحب کاروائی مکمل ہو چکی ہے بیک کو سکتی سے تھامے چہرے کو اچھی طرح کور کیے اس نے جمیل سے پوچھا جو برک رفتاری سے بائک دوڑا رہا تھا ہاں سب مکمل ہو گیا تو بس اکٹ چھپ کر کے بیٹھ جا جیا کو جھڑک کر اس نے مزید رفتار بڑھائی کاش ہندان تم یہاں ہوتے تو مجھے آج اس گھٹیا شخص کی مدد کی ضرورت نہیں پڑتی دل دل میں جمیل کو کوستی وہ خاموش ہوئی حاشر کو چھوڑنے کا اس کے دل میں پل بھر کا ملار بھی نہیں تھا ولی سے اسے اول روز سے ہی رغاؤ نہیں ہو پایا تھا حالانکہ اس کی اپنی ماں تھی یہ اس کے لیے اب تک کے پہلے فراد میں تھا کہ وہ کسی کے بچے کی ماں بن چکی تھی اور بچہ بھی اپنے من پسند شخص کا تھا لیکن جویلیا جیسی کمزرف لڑکی کو وہ بچہ بھی نہیں روپ پایا تھا بس ایک بار میرا کام مکمل ہو جائے پھر دیکھنا کیسے ٹانگ مار کر تمہیں باہر فیکتی ہوں دلی دل میں ارادہ بانتی وہ اردگرد دیکھنے لگی تم رکو میں بس سر سے سائن کروا کر آتی ہوں گاڑی سے اٹھر کر اور ڈرائیورک ہدایت دیتی اندر کی جانی بھائی گیٹ پر گاڑ کو نہ دیکھ کر اسے حیرت ہوئی شام کا وقت تھا اور گاڑ کا کچھ پتہ نہیں تھا اریبہ گیٹ سے اندر داکھل ہوئی اندر آج اسے بہت خاموشی محسوس ہوئی قدم بڑھاتی آگیا آئی لانج میں قدم رکھتی اریبہ کے سر پر گویا آسمان آ کر گرا ٹانگوں سے گویا جان نکلی تھی لانج میں کاؤچ پر روتا ہوا چھوٹا سا بچہ اور زمین پر بے ہوش اور خون سے لطپت ہاشر کو دیکھ کر اریبہ کی چھوٹا بے ساکتہ نکلی سر چھوٹی چھلاتی وہ ہاشر کے قریب آئی جو بے جان سے زمین پر ایک جانب گرا ہوا تھا سر کیا ہوا سر آنکھیں کھولیں بے ساکتہ اور چھلائی تھی بچے کے رونے کی آواز اب بھی گونج رہی تھی وہ تیزی سے ولی کی جانب آئی جو رو رو کر نڈال ہو چکا تھا جوویریا میم میم جویریا جویریا کو پکارتی وہ اردگیت متوجہ ہوئی گھر کا سامان پوری طرح سے اُلٹ پلٹ ہو چکا تھا لیکن جویریا کا کہیں پتہ نہیں تھا ناک کے قریب ہاتھ رکھ کر اس نے ہاشر کی سانسے چیک کرنا چاہیی جو بہت حد تک مدھم ہو چکی تھی سر میں میں ابھی آتی ہوں تیزی سے ولی کی جانب آئی اسے اٹھا کر وہ دوبارہ باہر کی جانب بڑی بھئیہ اندر آؤ جلدی جلدی اندر آؤ پسینس شراب اور عریبہ نے ڈرائیور کو بھی چونکا دیا کیا وہ میڈم سب ٹھیک ہے کچھ ٹھیک نہیں ہے جلدی اندر آؤ سر پر قاتل آنا حملہ ہوا ہے بہت خون نکل گیا ہے ان کا جلدی جلدی چلو ڈرائیور حیران پریشان سا اندر آیا سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا بھی رم اُڑ چکا تھا میڈم یہ پولیس کیس ہے ہمیں سر کو ہاسپیٹل لے جانا چاہیے اور پولیس کو بھی تیلہ کرنی ہوں گی ورنہ سارا الزام ہمارے سر آئے گا بھائی اس وقت سر کی جان بچانا زیادہ اہم ہے سر اٹھے ہمت کرے لیکن حاشر کی حالت برداشت کرتے کرتے بے جان ہو چکی تھی ولی کو دوبارہ کاؤچ پر لٹا کر وہ ڈرائیور کی مدد سے حاشر کو اٹھا کر باہر کے جانب لائی ہمت جمع کرتی وہ اور ڈرائیور اسے باہر تک لے آئے تھے وہ پورچ میں موجود گاڑی میں حاشر کو لٹا کر دوبارہ ولی کو لے باہر آئی گاڑی میں لگی چابی کو دیکھ کر بے سافتہ شکر کیا تھا گاڑی کو بھگاتا ڈرائیور پیچھے مڑ کر بار بار دیکھ رہا تھا یہی حالت عریبہ کی تھی ولی کو چھپ کرواتی وہ حاشر کے لئے حد درجے فکر من تھی آنکھ سے بہتے آنسوں اس بات کا گوا تھے کہ سوری اتحال عریبہ جیسی مضبوط لڑکی کو بھی دہلا گئی ہے عریبہ عریبہ حاشر کا دماغ اس وقت شاید کچھ ہوش میں تھا میرا بیٹا عریبہ میس عریبہ چند لفظ بول کر اس کا سانس بھولا تھا سر آپ فکر مت کریں ولی بالکل ٹھیک ہے یہ دیکھیں یہ موبائل آگا جان آگا جان سے انبلوک کرتا کامتے ہاتھوں سے عریبہ کے جانے بڑھاتا وہ پوری طرح ہوش گواں چکا تھا سر ہوش سر پلیس آنکھیں کھولے کھولے آنکھیں موبائل کو نیچے اٹھاتی وہ حاشر کو پکار رہی تھی لیکن حاشر علی اہم پیغام دیتا ہوش گواں چکا تھا تیزی سے فون لاغ میں سے آگا جان کا نمبر ڈائل کرتی حلکان ہو چکی تھی دوسری جانے سے کال نہیں اٹھائی جا رہی تھی دوبارہ ٹرائے کرتی وہ فون رکھنے والی جب زندگی کی نوید سنائی دی بھائی گاڑی تیزی سے چلائیں وقت بہت کم ہے پلیس جلدی چلیں والیکم سلسل رونا اور حاشر کی حالت عریبہ کی جان حلکان کر رہا تھا ہیلو سر میں عریبہ عریبہ حمدانی کمپانی کی سیکریٹری بات کر رہی ہوں وہ سر اٹھ گئی تھی والی بھی رو رو کر اب نیڈال ہو چکا تھا چہرہ حد درجے سرکھ ہو چکا تھا دوسری جانب حاشر پر قاتلانہ حملے کا سن کر آگا جان کے ہاتھ سے موبائل زمین بوس ہوا آفاق اشر کہاں ہو اشر پھولتی سانس کی سنگ اونٹھی آواز میں چلائے ابی جان بھی ان کی حالت دیکھ سہمی تھی کیا ہوا بتائے کس کا فون تھا بولے کیا ہوا ہاشر مو سے یہی لفظ نکلا تھا فقط کیا ہوا ہاشر کہاں ہیں ہاشر ابی جان کو بھی بے ساختہ تشویش ہوئے کسی نے ان پر قاتلانہ حملہ کروایا ہے ہمیں ابھی جانا ہوگا تیسی سے کہتے وہ لاتھی ٹیکٹے باہر آئے ابی جان کا ہاتھ بے ساختہ دل پر گیا اشر جلدی آؤ گاڑی نکالو لاؤنج میں دھار نمہ آواز میں پکار کر انہوں نے اشر کو بلایا اگر جان کیا ہوا سب ٹھیک ہے اشر باہر گیا آفاق کو دیکھ کر آگر جان کی آنکھیں ہر درجے لال ہوئی سبر کا پیمانہ لبریز ہوا آفاق ہاشر پر کسی نے قاتلانہ حملہ کروایا ہے ہمیں لے جاؤ ہمارا بچہ تکلیف میں ہے چلو آفاق وات آگر جان یہ کیا کہہ رہے ہیں ہاشر پر حملہ کسی نے آپ کے ساتھ کسی نے مزاق کیا ہے نہیں آہ آفاق نہیں یہ وقت مزاق کا نہیں ہے اور نئے سوال جواب کا ہے کسی نے مزاق نہیں کیا خدا رہ لے جاؤ ہمیں لاؤنج میں داکھل ہوتی فردوز بیگم یہ خبر سن کر بے سافتہ زمین بوس ہوئی ان کی چیک سن کر سب ان کے جانی متوجہ بے آنٹی آفاق تیزے سے فردوز بیگم کی جانی بایا جو بے ہوش ہو چکی تھی سوفے پر لٹا کر اس نے پانی کے چھٹے ان کے موہ پر فینکے کچھ دیر میں تمام افراد لاؤنج میں جمع ہو گئے تھے آفاق اشر کو فون کرو فوراں گھر پہنچے ہمارا جانا بہت ضروری ہے سوک آنکھوں اور بھاری آواز میں کہتے ہیں اور باہر کی جانی بائے حاشر علی کی تکلیف کا سن کر آگا جان کی جان گویا کسی نے مٹھی میں لے لی تھی ہسپٹل میں ہاشر کو لاکر ضروری کاروائی مکمل کرتی وہ کینٹین کی جانی بائے ہاشر کی جان بچانے کے لیے کہ ساتھ ساتھ والی کو بچانا بھی نہایت ضروری تھا اس نے دوبارہ فون کر کے آگا جان کو تمام اطلاع سے آگاہ کیا والی کا ضروری سامان لیتی وہ دوبارہ آپریشن روم کی جانی بائے جہاں پولیس اور میڈیا کے لوگ موجود تھے پولیس اپنی کاروائی مکمل کر چکی تھی میڈیا کے لوگ تیزے سے ان کی جانی بڑھے میم آپ کچھ بتائیے کیسے ہوا ان پر حملہ اور مسٹر حمدانی کی فیملی کہاں ہے دیکھیں ابھی میرے پاس کسی سوال کا جواب نہیں ان کی فیملی بس پہنچنے والی ہے ان سے بات کیجئے گا میڈیا سے بچتی اور ان کے جانی بڑھ گئی جہاں والی ایڈمیٹ تھا آگا جان میرا بچہ ڈاکٹر کیوں نہیں بتا رہے وہ کیسا ہے کیا ہوا ہے آگا جان کچھ تو بولے فردوس بیگم کی رو رو کر حالت بری ہو چکی تھی باقی افراد بھی اس خبر سے بے حال ہو چکے تھے شام سے رات ہو چکی تھی میڈیا کو زبردستی باہر بھیج کر اس وقت پوری فیملی بے حال سی بٹھی تھی ماریہ والی کے پاس موجود تھی ہاشر کا آپریشن اب بھی اٹھاری تھا کوئی امید بھری خبر انہیں سننے کو نہیں مل پائی تھی زندگی اور موت سے لڑتا ہاشر آج سب کی جان گویا اپنے ساتھ لے چکا تھا اس گھگی گلتیوں کو جیسے سب بھول چکے تھے یاد تھا تو بس ہاشر علی ان کا خون ہے مسریبہ لیسن چہر پر بیٹھی عریبہ کو اطلبی آواز نے چوکایا آپ گھر جا سکتی ہے ان کی فیملی آ چکی ہے اب آپ کے رکنے کا جواز نہیں ہے مقابل شخص کی بات سنکر عریبہ کے ماتے پر تیوری چڑھی میں بھی جانتی ہوں میری یہاں رکنے کا کوئی جواز نہیں لیکن میں ایسا بہن بن کر یہاں رکی ہوں انہوں نے ہمیشہ مجھے بہنوں جیسا مان دیا ہے اس مشکل گھڑی میں ان کو اکیلہ چھوڑ کر جانا خود گرزی کی انتہا ہے عریبہ کے دو ٹوک جواب نے اشر کو ایک دم خاموش کیا میں محس آپ کے گھر والوں کی وجہ سے کہہ رہا تھا انہیں فکر ہو رہی ہوگی جی انہیں میں بتا چکی ہوں آپ فکر مت کریں میں خود سا جواب دیتی وہ آپریشن روم کی جانب پڑ گئی جہاں ڈاکٹر آپریشن روم سے باہر آ رہے تھے آگرچان تیزی سے یہ ڈاکٹر کی جانب آئے ڈاکٹر میرا پوتا کیسا ہے آگرچان کی فکر میں ڈوبی آواز پر ڈاکٹر نے پورا سرار چہرے کے سن آگرچان کی جانب دیکھا دیکھیں گولی تو ہم نکال چکے ہیں سر پر بہت زیادہ سکتی سے وار کیا گیا ہے جس کی وجہ سے انٹرنل بلیڈنگ کافی ہو چکی ہے اگلے چوبیس گھنٹے بہت اہم ہیں اگر تو وہ سرائیو کر گئے تو بیسٹ ہے اور ادروائز ہم کچھ کہ نہیں سکتے ڈاکٹر رو فرسہ خبر سنا کر تمام افراد پر قیامت نازل کر کے جا چکا تھا لے ڈی پر چلتی خبر نے گویا منتحہ کے پیروں سے زمین کھسکائی وہ آبان کا فیڈر لینے نیچے آئی تھی جہاں سامنے لے ڈی پر چلتی خبر نے منتحہ سلطان کی ہوش اڑائیں سکرین پر دکھایا جانے والا چہرہ بلا شبہ حاشر علی حمدانی کہی تھا حاشر پر قاتلانہ حملہ کیسے ممکن ہے حاج سے فیڈر نیچے گرا عرصے پہلے وہ بھی گرتی گازان بے ساکتہ سے تھاما بیوی کیا ہوا جسٹ نیوز ہے یہ رشید ٹی وی بند کرو جلد از جلد منتحہ کا سفید پردہ چہرہ دیکھ کر حاشر نے نوکر کو ہدایت دی گازان وہ حاشر حاشر پر قاتلانہ حملہ آپ جانتی ہے اسے یہ میرے بزنس پارٹنر ہے میں وہی جان رہا ہوں آپ پلیز اپنا خیال رکھے گا منتحہ کو صوفے پر بٹھاتا ہو پیار سے سے ہدایت دیتا اٹھ کر فورا منتحہ نے سے تھاما اور اٹھ کر اس کے سینے سے لگی نہیں گازان آپ نہیں جائیں نہیں میں نہیں جانے دوں گی آپ میرے پاس رہیں بیوی کیا ہوا آپ ایسے کیوں ریعک کر رہی ہیں ایسی خبریں تو روز گردش کرتی ہیں اور میں جلد آ جاؤں گا منتحہ کی کچھ تھپکرز نے خود سے الگ کیا گازان نہیں پلیز آپ مت جائیں آپ میری بات کیوں نہیں سن رہے منتحہ غصے سے چلائے گازان کچھ کی طبیعت کوئی ٹھیک نہیں لگی آپ ایسے کیوں کہ رہی ہیں کوئی بات ہے کیا کوئی وجہ ہے کیا وہ میرا کزین ہے منتحہ تیزی سے بولی what کیا کہ رہی ہیں آپ گازان کی آنکھیں حیرت سے پھیلی جی یہ میرا کزین اشر کا بڑا بھائی ہے پسند کی شادی کی وجہ سے آگاجار نے انہیں گھر سے نکال دیا تھا اپنی اونگلے کو دیکھتی وہ سچ جھوٹ کی آمزش کے گازان کو سب بتا گئی منتحہ اس بارے میں آ کر بات کرتے ہیں سخت تاثرات کے ساتھ کہتا ہوا اپنا ہاتھ چھڑوا کر باہر کی جانب بڑھ گیا منتحہ کو اندازہ ہو چکا تھا کہ گازان کو اس کا اس وقت سج بتانا برا لگا ہے گازان کی ناراضگی کو نظرانداز کرتی وہ پر آئی ماریا ہاشر پر حملہ کیسے ہوا لہجے میں ہاشر کے لئے کوئی جذبہ نہیں تھا منتحہ وہ انہیں گولی لگی ہے ماریا کے پرنام آواز میں اگدم منتحہ کو خاموش کیا تمہیں کس نے بتایا منتحہ ماریا نے سوال کیا گازان ہاشر کے بزنس پارٹنر ہے منتحہ دھیمے سے کہہ کر خاموش ہوئی ماریا سمجھ چکی تھی منتحہ فکر مت کرو میں سنبھال لوں گی چند الویدائی کلمات ادا کر کے وہ فون بند کر چکی تھی گھر میں داخل ہوتے جویریہ نے بیک کو چار پائی پر رکھا اور خود چار پائی پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھی یہ ان کا نیا ٹھکانہ تھا جمیل بھی ایک جانی پوراسرار سا کھڑا تھا باقی سب کہاں ہیں ادھر ادھر نظر دوڑا کر اس نے مارا اور امی کو تلاشنا چاہا وہ جا چکے ہیں میں اور تو تو ہے بس یہاں پر فکر نہ کر مل کر عائش کریں گے جمیل کی آواز میں الگ کھنک تھی یہ کیا کہہ رہا ہے مارا اور امی کہاں ہیں جویریہ کو جمیل کا لہجہ کچھ الگ لگا انہیں جہاں ہونا چاہیے وہ وہیں جا چکے ہیں یہ بیک مجھے دے میں اسے محفوظ جگے پہنچا کر آتا ہوں کون سے محفوظ جگے اس سے زیادہ کون سے محفوظ جگے ہوگی جویریہ نے بے ساکتہ بیک کو تھاما جمیل کا کریہ چہرہ پر ایک دم شیطانی واضح ہوئی یہ تیرے لیے محفوظ جگے ہیں اس بیک کے لیے نہیں آگے بڑھ کر اس نے جویریہ کے ہاتھ سے بیک کھیچا یہ کیا کہہ رہا ہے بیک چھوڑ جویریہ ایک دم چلائی اور بیک پر گرفت مضبوط کی چکر سالی ایک دم جمیل نے اپنا بھائی ہاتھ جویریہ کے موں پر مارا جویریہ ایک دم زمین پر گری دوسرا تھپڑ تھا اور اسی گال پر پڑا تھا ہر بار دھوکہ کر کے سارا پیسہ حضم کر جاتی ہے اس بار بھی تیرے ہی رادہ تھا لیکن اس بار جمیل تیرا انجام سوچ چکا تھا اپنی عوقات میرے جمیل تو نے مجھے پر ہاتھ کیسے اٹھایا جویریہ اٹھ کر جمیل پر چھپتی لیکن جمیل کی آہنی گرفت جویریہ کی سانس روک گیا گلے پر مضبوط گرفت سے جویریہ کی آنکھیں باہر اُبلی تو سمجھتی تھی کہ اس بار بھی میں تیرا فائدہ سوچوں گا لیکن نہیں اس بابو سے تیرا نکاح کرواتے ہی میں نے ساری پلیننگ کر چکا تھا اور جو تُو نے فلیٹ اور پلوڈ بیچے ان سب کا پیسہ میرے اکاؤنڈ میں گیا ہے تنافر سے کہتا وہ جویریہ کی رہی صحیح جان بھی نکال چکا تھا اپنی گرفت سے اسے آزاد کر کے اس نے جویریہ کو نیچے فینکا سنسی وہ زمین پر گری اتنا بڑا دھوکہ وہ بھی جمیل جمیل کی جانب سے اس کے وہم گمان میں نہیں تھا سالی تو سمجھتی ہے کہ تُو ہی اکلمن ہے بالوں کو مٹھی میں جکڑ کا اس نے جویریہ کا چہرہ اوپر کیا جو ایک تھپڑ سے ہی لال ہو چکا تھا ہر بار تو ہی کامیاب نہیں ہوگی اس مرتبہ اس دولت پر میرا حق ہے بہت چالاگ بنتی تھی چند روپے دیکھ کر مجھے ٹرکھا دیتی تھی ایک اور تھپڑ اس نے جویریہ کے موں پر دھرا تھا جمیل چھوڑ مجھے جانے دے یہاں سے جویریہ نے اس کی بازوں پر ناکھن گاڑے دیکھ ذرا اب بھی تجھے اثر ہو رہا ہے روک ابھی بتاتا ہو بالوں پر مزید گرفت سک کی اس نے دوسرے ہاتھ جویریہ کے گلے سے ڈپٹا نکال کر اس کے ہاتھ پر باندھا ایک ہاتھ کو کابو کر کے اس نے وہی ڈپٹا دوسرے پر بھی باندھا چھوڑ مجھے جمیل جویریہ کی چیت پکار کا نظر انداز کرتا اس کے ہاتھ بان کر اسے سمیٹ زدہ زمین پر دھکیل کر بیگ تھامے باہر کے چانے بڑھا کچھ دن تو یہاں خود کو محفوظ سمجھیں گی اپنا اصول ہے نا کچھ دن محفوظ جگہ پر رہنا اب تو رہے اس محفوظ جگہ پر میں تو چلتا ہوں کریہ ہسی ہستا وہاں ہی دروازہ بند کرتا باہر کے چانے بڑھا جویریہ کی چیت کو پکار اب بھی دروازے سے باہر آ رہی تھی لیکن جمیل کو کوئی پروا نہیں تھی یہ جگہ ایسی تھی جہاں کسی کا آنا ممکن نہیں تھا وقت نے پلٹا کھایا تھا اگر آج ہاشر برباد ہوا تھا تو بربادی جویریہ کی بھی شروع ہو چکی تھی گازان کو کوریڈر میں دیکھ کر آگر جان چونکے آپ یہاں کیسے حیریت ہے آگر جان کا سوال بے سافتہ تھا جی میں مسٹر ہاشر میرے بزنس پارٹنر رہ چکے ہیں سلام و آدھا کے بعد گازان نے آگر جان کو آگاہ کیا لیکن مرتحہ نے اور آپ نے کبھی ذکر نہیں کیا کہ ہاشر آپ کا گازان سوالی انداز سے بعد ادھوری چھوڑی بیٹا یہ ایسی حقیقت تھی جس کو چھپانا ضروری ہو چکا تھا ہاشر میرا پوتا ہے اور اپنی پسند سے شادی کر چکا تھا کچھ حالات وہ واقعات ایسی ہوتے ہیں جب بزرگوں کا ظالم بننا پڑتا ہے بس اسی لئے یہ حقیقت آپ سے چھپائی آپ پریشان مت ہو مجھے برا نہیں لگا گازان نے فورا آگر جان کا مان بڑھایا کیا کہہ رہے ڈاکٹر کچھ امید فرضہ خبر ملی اور حملہ کیسے ہوا گازان کے سوال پر آگر جان محض سا جھکا کر رہ گئے بیٹا ابھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہاشر کی بیوی کا کچھ پتہ نہیں چل رہا بچہ بھی انڈر آبزرویشن ہے اوہ ہاشر اس کے بارے میں کیا کہوں ڈاکٹر بس اپنا فرض ادا کر کے چلے گئے آپ پریشان مت ہو آگر جان انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا آگر جان کی ہمت بندھاتا ان کے پاس ہی بیٹھ چکا تھا ہمدانی کمپنی کے اونر پر حملہ یہ کیا کہہ رہا ہے شانی کنفرم ہے نا کہ ہمدانی کمپنی پر ہی حملہ ہوا ہے ہمدان کی حیرت بھی یقینی تھی ہاں یار اور وہ جویریہ فرار ہو چکی ہے بچہ بھی چھوڑ گئی مطلب یہ کام جویریہ کہیے ہمدان کو گویا سب سمجھ آ چکا تھا یہ جویریہ تو بہت ہی کمینی شہ نکلی میں سمجھتا تھا کہ میں سب سے بڑا کمینہ لیکن یہ لڑکی تو مجھ سے بھی بڑی کمینی خیر اس کو چھوڑ بھائی کیسے ہمدان نے بیتابی سے پوچھا کازان بھائی ٹھیک ہے اور یار تیرا وہ بھتیجہ بھی بلکل ٹھیک ہے بلکہ بہت چرارتی ہو چکا ہے ہمدان کی دل کی حالت تک دم بے چین ہوئی اچھا اور میں اس یہی کہہ پایا ویسے تو کب آئے گا شانی کے سوال پر میں فلحال نہیں آؤں گا ایک بار بھائی کا دل نرم ہو جائے اور ان کو مجھ پر اعتبار آ جائے پھر میں واپس آ جاؤں گا ابھی اس عورت کو اپنی زندگی اپنجوائے کرنے دے بھتیجے کو اس قابل ہونے دے کہ اپنی ماں کے بغیر رہنا سیکھ لے چہرے پر تلک مسکرار سجائے اس نے اپنی پلیننگ شانی کی گوشت گزار کی آج بھی اس کی پلیننگ سن کر وہ دہلا لیکن آج شانی نے کچھ نہیں کہا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ کچھ بولا تو حمدان نے اس کی عزت اپسائی میں ایک منٹ نہیں لگانا اس لئے اس نے خاموش رہنا ہی بہتر سمجھا تھا بیچین سی منتحہ آبان کو سلا کر ادھا ادھا چکر لگا کر گازان کی ناراض کی کھل سوچ رہی تھی کچھ دیر پہلے نماز میں حاشر کی سلامتی مانگ کر اب وہ گازان کو سوچ رہی تھی ہاشر کے تقلیب سن کر محض چند منٹ اس کے حواس سن ہوئے لیکن دل کی حالت پر ویسے ہی نارمل تھی گویا منتحہ سلطان کے دل میں ہاشر کے لئے کچھ بھی باقی نہیں رہا تھا گازان کی محبت چاہت عزت نے منتحہ کے دل پر اس حد تک قبضہ کیا تھا کہ منتحہ کے دل میں کسی کی دیوئے ذرا سے تقلیب بھی باقی نہیں رہی تھی اس وقت بھی اگر اسے پروا تھی تمہیں اس گازان کی ناراضکی کی یہ نہ جانے خودگرضی تھی یا پھر نکاح محبت اس کا اندازہ منتحہ کو بھی نہیں تھا ہر بار کی طرح اس مرتبہ بھی اس کا منتحہ کہہ کر چانہ اس کی ناراضکی کو ظاہر کر رہا تھا کہیں گازان کو سارا معاملہ پتا نہ چل جائے امیلیوں کو چٹکاتی وہ بس ایک کی سوز پر ارجی ہوئی تھی گازان آ جائے نہ تھکھار کر وہ بیٹ پر ٹکی تھی بیٹ گراؤن سے ٹیک لگائے وہ نین کی وادی میں جا چکی تھی رات قریبا ایک بجے گازان تھکا سا کمرے میں داخل ہوا اور منتحہ کو بے سکونی بھرے انداز میں سوتا دیکھ کر اس کے ماتے پر بل نمائے ہوئے یقیناً وہ اس کے انتظار میں جاگتی رہی تھی آگے بڑھ کر اس نے منتحہ کو بیٹ پر مناسب طریقے سے لٹانا چاہا لیکن وہ شاید کچھی نیند میں تھی گازان کے ہاتھ لگاتے ہو فوراں جاگی گازان آپ آ گئے کیسے ہیں آپ اور حاشر بے ساکتہ وہ خاموش ہوئی فیلحال کوئی امید تلب نہ خبر نہیں ملی آبان کے ماتے پر لب رکھ کر وہ بیٹ پر دراز ہوا اور فوراں آنکھیں موندی منتحہ کی آنکھوں میں نمی ابری جانتی تھی گازان سکت ناراض ہوں گے گازان بیٹ پر دوسری جانب آ کر اس نے گازان کی بازو پر اپنا ہاتھ رکھا منتحہ سوچ جائیں مجھے نین آ رہی ہے منتحہ کا رونا یک دب شروع ہوا اور یہی چیز گازان کو ہارنے پر مجبور کر دیتی تھی یک دب موڑا اور اٹھ کر اس کے برابر بیٹھا کیا چاہتی ہے آپ اب رو کر کیا ثابت کرنا چاہتی ہے کیا آپ کو پرواہ ہے اور ہر مرتبہ کوئی نہ کوئی نئی حقیقت مجھے سننے کو مل رہی ہوتی ہے بارہا کہا ہے کہ مجھ سے کچھ مت چھپایا کریں لیکن شاید آپ کی نظر میں میری بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے اس سے ہر بار کچھ نہ کچھ چھپا لیتی ہیں منتحہ ایک بات میری آج کان کھونٹ کا سن لے مجھے جھوٹ سے سخت نفرت ہے اور جو ایک بار جھوٹ بول کر میری نظروں سے گٹ جائے دوبارہ اپنا مقام نہیں بنا پاتا منتحہ کا دل یک دم دہلا تھا اگر میں ایک کھلی کتاب کی معنی نہیں ہوں تو آپ کو بھی ایک کھلی کتاب بننا ہوگا وہ بھی صرف میرے لیے دو مرتبہ آپ اس سے ملی لیکن آپ نے بھنک بھی نہیں لگنے دی کیا آپ اس شخص کو جانتی ہے مانتا ہوں اس نے پسند کی شادی کی تھی اور اگاچانک اسے گھسے بھی نکال دیا تھا لیکن آپ مجھے بتا تو سکتی تھی لیکن نہیں ست چھپانا شاید آپ کی عادت بن چکا ہے بازو سے تھامے گازہ نے سکتی سے کہا اگرم منتحہ چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر فوٹ فوٹ کر روئی بیوی یہ کیا بے وکوفی ہے ایسے کیوں رو رہی ہے کچھ غلط نہیں کہا اور جانتی بھی ہے آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا پھر بھی آپ رو کر مجھے اور گصہ دلا رہی ہے اس کے ہاتھوں کو زدہ آواز میں کہہ کر وہ گازہان کو مسکرانے پر مجبور کر گئی اب ایک سسکی بھی باہر نہ نکلے انگوٹے سے آنسو ساف کر کے اس نے منتحہ کے کال کو سہلایا یہاں لیٹے صبح سے جاگ رہی ہے اپنا خیال آپ اب بلکل بھی نہیں رکھتی منتحہ کے سر کو اپنے بازو پر رکھ کر وہ نیم دراز ہوا دل و دماغ کی جانگ میں علشتی وہ گازہان کے پہلو میں سیمٹ چکی تھی گازہان میں کچھ کہنا چھاتی ہوں کچھ دیر بعد منتحہ کی آواز خاموشی میں گنجی اس کی آواز ہلکی سی پر اثرار تھی اس وقت میں کچھ سننے کے موڑ میں نہیں ہوں آنکھیں موندے اس نے دھیرے سے کہا گازہان بہت ضروری بات ہے پلیس سن لیں بیوی خاموش ہو جائے اس وقت آپ کے لیے نین بہت ضروری ہے بنا آنکھوں کے ساتھ منتحہ کی ہوتو پر ہاتھ کا دباؤ ڈال کر اس نے منتحہ کے راز کو ہوتو میں ہی دفن کیا آنسو بے ساکتہ آنکھ سے نکل کر کن پٹی میں جزب ہوئے آج اگر وہ سچ خود اپنی موہ سے بدانے والی تھی تو گازہان نے خود اسے روک دیا تھا بیوی آپ کے کزن کی آنکھوں پر لگتا ہے محبت کی اتنی گہری پٹی بندی تھی کہ اس لڑکی کو زندگی میں شامل سے آگاہ ہوئے تھے ان میں سے ایک نام گازان کا بھی تھا اشر نے یہ خبر تمام نیوز چینل سے ہٹا دی تھی لیکن جانے والے جان چکے تھے وہ صرف میرے ہی کزن ہی نہیں آپ کے بزنس پارٹنر بھی رہ چکے ہیں منتحہ کو ہاشر کا محض کزن کہلانا بھی سوئی کی تیز نوک کی معنی چوبا تھا دندہی سے کہتی ہو پلیٹ ٹیبل پر پٹک کر کچن کی جانی بڑی کچن میں آ کر گہرے سانس دیتی خود کو نورمل کر رہی تھی ہاشر نام کی ہڈی کویا منتحہ کی زندگی میں فس کر رہے گئی تھی کازان مت چڑھایا کرو اسے بہت تنگ کرنے لگے ہو سمرین بیگم کی ڈانٹ کو سن کر وہ محض مسکر آیا منتحہ آ جاؤ بیٹا ناشتہ کر لو پھر آبان کی مصروفیت میں آپ ڈھنگ سے ناشتہ بھی نہیں کرتی وات یہ کیا کہہ رہی موم گازان کا ازلی حصاص پن اُبرا بیوی فوراں یہاں آئے منتحہ کی کوئی اونٹی آواز میں پکارتا وہ پیچھے کی جانی مڑا آ رہی ہوں اپنے حواز پر کابو پا کر وہ فوراں ڈائننگ ہال میں داخل ہوئی دہکتی نگاؤں سے ایک نظر اسے دیکھ کر گازان ناشتے کی جانی متوجہ ہوا منتحہ سمجھ چکی تھی کہ اس کا کھانے کے معاملے انٹال مٹول کرنا گازان کو پسند نہیں آیا چیئر پر بیٹھ کر اس نے گازان کا ہاتھ تھاما جسے گازان نے چھڑوانا چاہا لیکن آج منتحہ کی گرفت مضبوط تھی ایک ہاتھ سے ناشتہ کرتی اور کنکھیوں سے گازان کو یہ بارور کروا رہی تھی کہ وہ اپنا خیال بہت اچھے سے رکھتی ہے گازان نے بھی نظروں کا روپ بدل کر دو ٹوست اس کی پلیٹ میں رکھے تھے منتحہ کی آنکھیں حیرت سے پھیلی اور ہلک میں نیوالا اٹکا لیکن گازان اپنے ناشتے کی جانے متوجہ ہو چکا تھا منتحہ سلطان کو اب ہر حال میں یہ ٹوست ختم کرنے تھے ڈاکٹر کے چن الفاظ نے گویا سب افراد کو نئی زندگی بکشی ان کو خوشت تو آ چکا ہے لیکن دیماغ کا زخم بہت گئرہ ہے شاید کچھ دن تک ان کے حواظ مکمل کام نہ کریں اس لیے انہیں کم از کم ایک مہینہ انڈر اوبزرویشن رکھا جائے گا پھر دوس بیگم ڈاکٹر سے اجازت لیتی تیزی سے اندر کی جانے بڑی دلی دل میں انہوں نے سیرو رب کا شکر ادا کیا تھا ماں کی ممتہ کو ایک نظر دیکھ کر ہی سکون آنا ممکن تھا سرد روح میں داخل ہوتی ان کی نظر بے بسی کی عالی تصویر بنے حاشر علی حمدانی پر گئی کسی زمانے میں ظالم اور کٹھو شخص آج بے بسی کا عملی نمونہ تھا انسان کو اللہ پاک دنیا میں ہی دکھا دیتا ہے دل دکھانا عذیت دینا دوبارہ لوٹ کر ضرور آتا ہے اور یہی سب حاشر علی کے سپاس لوٹ کر آ چکا تھا آہیں بھرتی وہ حاشر کے پاس بیٹھ گئی اور اس کا یک ہاتھ تھاما جلتے دل پر میں یہ سر آیا تھا کہ وہ حاشر علی حمدانی کو چھو سکتی تھی اسے اپنے سینے سے لگا سکتی تھی میرا بچہ بے سافتہ لبو سے دو لفظ نکلے اور آنسو حاشر کے ہاتھ کی پشت پر گرے آکسیجن ماسک کے پیچھے موجود لفظ کپ کپ آئے ولی شعور میں حاشر علی حمدانی کو اگر کسی کی برواہ تھی تو محض ولی کی تھی کہ اتنی گہری اور غلیظ حقیقت جاننے کے بعد بھی اولاد کی طرف حاشر کو محسوس ہو رہی تھی اس کا اندازہ حاشر کو بھی نہیں تھا ولی لبو سے دوبارہ اس کا نام نکلا وہ ٹھیک ہے بیٹا فردوس بیگم نے ہلکا سا حاشر کا ماتہ سہلایا اور اپنے لب اس کے ماتے پر رکھے اس کے ٹھیک ہونے کی قبر سن کر حاشر کو گویا سکون ملا دوبارہ نین کی دیویز پر مہربان ہو چکی تھی حاشر کو دوبارہ بے ہوشی میں ٹھیک ہے دیکھ کر فردوس بیگم فوٹ فوٹ کرو دی وات علینا یہ کیسے پوسیبل ہے علینا کی دی گئی خبر کو سن کر یک دم لائبہ حیران ہوئی مسٹر حاشر پر حملہ وہ بھی ان کی بیوی نے کروایا لائبہ جی جی جان سے کام پی اور اس کی آنکھوں کے آگے بے سافتا جویریہ کا معصوم چہرہ گھوما منتحہ کے ریسپشن اور پارٹی پر وہ اس لڑکی سے مل چکی تھی اور لائبہ کو تو وہ لڑکی بہت پسند بھی آئی تھی لیکن وہ اتنی بڑی دھوکے باز ہوگی اس کا اندازہ لائبہ کو بلکل نہیں تھا کیا مسٹر حاشر ٹھیک ہے جی میم کچھ بہتر ہے لیکن ان کی حالہ تب بھی کافی کرٹیکل ہے علینا لیسن تم مجھے وقتن پوقتن اطلاع پہنچاتی رہنا نرہا آفیس کا خاص خیال رکھو میں بہت جلد واپس آؤں گی چل ہدایت دیکھ کر وہ ہونڈرک چکی تھی اتنی چھوٹی سی لڑکی اتنا بڑا کام کر گئی یقین نہیں آ رہا مسٹر حاشر مجھے روک رہے تھے خاصان کو برباد کرنے کے لیے لیکن خود اپنی بیوی کے ہاتھ ہی برباد ہو گئے تو فیح تمہاری بے وکوفی پر تمہاری بے وکوفی پر تمہاری بے وکوفی پر تمہاری بے وکوفی پر میں نے یہ تو نہیں چاہا تھا یا اللہ میں تو تیری گنہگار سی بندی ہوں یا میری بددعہ اتنی گہری تھی کہ اس شخص کی ساری زندگی تباہ کر گئی زمین پر ایک جانی سمٹ کر بیٹھی وہ محض ایک بات سوچ رہی تھی خاصان کے سامنے اس نے خود کو بہت مشکل سے سنبھالا تھا اس کے جانے کے بعد خود کو کمرے میں بند کیے وہ اندر دبے ڈر کو باہر نکال کر لائی تھی یا اللہ میں اتنی بے ہس کیوں بنی اس دن کیوں میں نے اتنے گھٹیا الفاظ پولے تھے سسکیاں بھرتی وہ اپنے آپ سے سوال کر رہی تھی لیکن شاید اس سوال کے جواب کسی کے پاس نہیں تھے اپنے کندے پر دباؤ محسوس کر کوئی اگدم سہمی اور جھٹکے سے مڑی موم آپ مجھے پتہ نہیں چلا سوری جھٹکے سے وہ زمین سے اٹھی اور آبان کو ان کی گوز سے لینا جہاں جو گھری نین میں تھا یہ سو چکا ہے سمرین بیگم دھیرے سے کہہ کر اسے بیٹ پر ایک جانب لٹا کر واپس منتحہ کے قریب آئی میں جانتی ہوں آپ کیوں پریشان ہے حاشر بھئی ہے نا جس نے آپ کو چھوڑ دیا تھا منتحہ نے نشلا نشلا ہوت دانتوں تلے دبا کر سسکی روکی بیٹا یہی تو انسان کی خطہ ہے کہ وہ قصے میں سب بھول جاتا ہے منتحہ میں جانتی ہوں آپ اس وقت بہت سی ذہنی الجانوں میں اولت چکے ہوگی آنٹی میں مزید اس راز کے ساتھ نہیں جی سکتی خدا رہا موم آپ گازان کو راز بتا دے موم مجھے لگتا ہے میری زندگی جھوٹ کے سارے گزر رہے موم آپ جانتی ہیں بزہر میں گازان کے ساتھ اپنے مسکراتی ہوں زندگی میں آنگے بڑھ چکی ہوں لیکن موم آج بھی آج بھی میرے دل میں وہ ڈر کنڈلی مار کر بیٹھا ہے کہ جس دن گازان کو سچائی پتا چلے نہ جانے کیا ہوگا موم جب جب میں نے گازان کو بتانا چاہاں کوئی نہ کوئی مشکل آڑے آ جاتی ہے موم میں تھک چکی ہوں موم پلیز مجھے قسم سے آزاد کر دے روتی بھی لگتی وہ سمین پر بیٹھی سمرینگ بیگم کی آنکھیں نمی سے بھر گئی تھی منتحہ میں جانتی ہوں میں آپ کو تکلیف مبتلہ کر چکی ہوں لیکن منتحہ جانتی ہو گازان کتنا تڑپا ہے تمہیں پانے کے لئے اور اگر اسے سچائی پتا چلی تو جانتی ہو ٹوٹ جائے گا اور ساتھ ساتھ تمہیں بھی توڑ دے گا اس کی محبت اتنی شدت پسند ہے تو نفرت کا سوچو منتحہ وہ کیسی ہوگی کیا رہے پاؤگی گازان کے بغیر کیا تنہا زندگی گزار پاؤگی منتحہ عورت کا کردار ایک سفید کپڑے کی معنی ہوتا ہے اس پر اگر ایک ہلکہ سا بھی بدلہ چھٹا پڑ جائے وہ اس کپڑے کی معنی بیکار ہو جاتا ہے میں یہ درد سہ چکی ہوں لیکن منتحہ میں تمہیں یہ درد سہ نہیں نہیں دوں گی مام پلیز نہیں میں مزید نہیں رہ سکتی اس جھوٹ کے ساتھ مجھے بس اس جھوٹی زندگی سے نجات چاہیے لیکن منتحہ ایک مرتبہ پھر سوچ لو مام میں کیا کروں اس حد تک اپنی زندگی سے ڈر چکی ہوں کہ ذرا سے گازان کی بیعتنائی برداشت نہیں کر پاتی پھر گازان سے دوری سسکیا لیتیس نے بات ادوری چھوڑی منتحہ آج پھر ہاری تھی منتحہ سلطان دو کشتیوں کی سوار ہو چکی تھی اور دو کشتیوں کا مسافر کبھی منزل نہیں پاتا مام جانتی ہے ہرشیر کو میری بددعا لگی ہے اسے میں نے بددعا دی تھی کہ تم بھی برباد ہو اور دیکھی مام وہ برباد ہو گیا مام میں نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا یک دم وہ ان کے سینے سے لگی اور گردن کے گرد بازو حائل کیے ذات کا پیمانہ چھلکا تھا نہیں منتحہ ہر انسان جب ہوتا ہے وہی کارتا ہے اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں لیکن وہ تمہارا ماضی تھا اور گازان تمہارا حال مستقبل سب کچھ ہے اگر تم ماضی کو سوچتی رہو گی تو کبھی آگے نہیں بڑھ پاؤ گی مام میں دور نہیں رہ سکتی کہ آسان سے پر مام یہ سچا ہے ایک سیاگ ناک یہ طرح میرا تعاقب کر رہی ہے میں میں کیا کروں آپ پریشان مت ہو میں دیرے دیرے گازان کو سب بتاؤں گی ایک دم اگر سارا سا بتایا تو وہ بھڑک جائے گا اور میں ایسا بالکل نہیں چاہتی گازان سمرین بیگم کا ہاتھ تھام کر ان کے پاس بیٹھ گیا دیکھو بیٹا میری بات کو غلط انداز مت لینا ہر انسان کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے کیا اور کیسی وجہ گازان الچا تھا سمرین بیگم کی حدیلیا ایک دم نم ہوئی وہ جانتی تھی کہ حقیقت گازان اور منتحہ کے رشتے کو تباہی کے دھانے پر لے آئے گی میں کہنا چاہتی تھی کہ اس سے پہلے وہ مزید کچھ بولتی منتحہ کے چیک لاؤنڈ میں گنری تھی مام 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 منتحہ گازان تیزے سے باہر کے جانے بڑھا آواز کچھن سے آئی تھی وہ شاید آبان کے لیے دودھ گرم کرنے آئی تھی لیکن بیدہانی دودھ اپنی بازو پر گرا چکی تھی کچھن کے دروازے پر اس کے قدم تھمیں منتحہ کی پوری بازو پر گرم دودھ گر نشان چھوڑ گیا تھا بیوی کیا ہوا یہ کیسے جلایا کیا دھیان نہیں تھا کہاں گم تھی اتنی لاپر بھائی کون کرتا ہے ایسے کام کرتے ہیں بوہ بوہ کہاں ہیں گازان ایک دم چلایا تھا وہ اکھلائی سی بوہ کچھن میں آئی اور منتحہ کی جلی ہوئی بازو دیکھ سہمی بی بی جی میں آنے والی تھی لیکن بوہ مجھے کچھ نہیں سننا آپ چلے یہاں سے بازو سے اس کو تھام کر وہ باہر کے جانب بڑھا گازان میری باند سنیں آبان آبان اکیلہ ہے وہ رونے لگ جائے گا وہ ہم سمال لے گی اسے آپ چلے میرے ساتھ ساری بازو جل چکی ہے لیکن آپ کو پرواہ ہی نہیں اتنا درد کیسے برداشت کر رہی ہے منتحہ کو گاڑی میں بٹھا کر وہ قریبی کلینک پر لائیا تھا دودھ زیادہ گرم ہونے کے وجہ سے بازو کافی حد تک جل چکا تھا لبوں کو ہلکا سا میٹ کر جیسے اس نے تکلیف زرد کی بازان کی مسلسل نظر اس کے چہرے پڑی تھی اور وہ اندازہ لگا چکا تھا کہ منتحہ اس وقت بہت تکلیف میں ہے ضروری عدویات لے کر وہ ڈاکٹر نے انہیں رخصہ دے دی تھی اگر لا پروائی نہ کرتی تو آج یہ حال نہیں ہوتا اور یہ بات کیا اس دماغ میں بیٹھتی نہیں ہے یہ کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہلکا سا دماغ پر انگلی سے دباؤ ڈال کر اس نے منتحہ کو سخت تسس سنائی منتحہ ترک سا مسکرائی اور یہ تو ایک مسکرہت گازان کے دل پر وار کر گئی بیوی کیا بہت تکلیف ہے سڑک کے درمیان میں گاڑی روک کر کچھ اگر منتحہ کے جانب بڑا اور اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھاما منتحہ نے بے ساختہ نفی میں سرگلایا I am sorry میں غصے میں out of control ہو جاتا ہوں دھیرے سے ماتھی پر لب رکھ کر اس نے انگلی کے لمز کو مٹانا چاہا منتحہ اگدم سمٹی تھی گازان گھر چلے آبان اکیلا ہوگا آنکھیں مونتی مسید کے ساتھ ٹیک لگا گئی منتحہ کی آلت کے پیش نظر گازان نے اسے مزید کچھ نہیں کہا تھا نہ جانے قسمت منتحہ سلطان سے کون سا امتحان چاہتی تھی جب جب سچائی کو گوش گزار کرنا چاہاں کوئی نہ کوئی مشکل اس سچائی کو دفن کر دیتی آج بھی یہی ہوا تھا اور آج ہی منتحہ سلطان نے کچھ سے زد باندھی تھی کہ وہ اب کچھ نہیں بولے گی کچھ نہیں سوچے گی جو ہوگا وہ وقت کے دھارے پر چھوڑ دے گی نہ جانے یہ زد اب کیا رنگ دکھانے والی تھی اکڑ کتم ہوئی یا نہیں ایک مہنی سے وہ یہاں قید تھی روز کی چیخو پکانے جمیل کو کل شدید تیج دلایا تھا جس کے نتیجے میں وہ جویرے کی ذات کے بخیے ادھر گیا تھا نیلو نیل چہرہ بکھرے علچے بال جویرے کی بربادی کو ظاہر کر رہے تھے تو تم کتے کی موت مرو گے تم تم کسی قابل نہیں رہو گے مجھے آزادی دے دو یہاں سے حمدان مجھے مجھے بچا لو حمدان آ جاؤ حمدان اس کی پکار سنکا ٹمیل کا قریہ آئے کہا گنجا حمدان کے پاس جائے گی بالوں کو جکر کر اور تنفر سے بولا ارے تیرا عاشق تو باہر کی کھلی فضاؤں میں گوریوں کے ساتھ رنگ رلیا منا رہا ہوگا وہ تجھ جیسے گنہگار چیز کو کیوں پوچھے گا آہ چھوڑو مجھے مجھے چھوڑ دو تکلیف کی شدہ سے جویریا نے سے بولنا ناممکن تھا لے چھوڑ دیا اگدم اس نے جویریا کو پتریلی زمین پر دھکیلا بازو پر لگتی رگڑنے لبو سے آہ خارج کی تھی اس ایک مہینے میں گویا زندگی کی ساری تکلیفات جی چکی تھی لیکن شاید اکڑ کا ابھی بھی ہلکا سا ٹکرا جویریا کی ذات میں جموجود تھا چو نہ جانے اب کب ٹوٹنے والا تھا ما شاء اللہ آپ نے بہت جل ریکار کیا ہے کل تک انشاءاللہ آپ کو ڈسچارج کر دیا جائے گا ڈاکٹر کے الفاظ پر اس نے ہلکا سا سر ہلایا اسے ایک مہینے میں ہاشر بظاہر زندگی دوبارہ زندگی کی جانی بیا تھا لیکن وہ ولی کا راس اپنے دل میں دبا چکا تھا جویریا کی دیئے گئے زخم نے ہاشر کو ایسا توڑا تھا کہ ایک بار اب شاید تاؤ مر اس کا جڑا ممکن نہیں تھا تکلیف میں بھی اسے اگر پروا تھی تو ولی کی تھی جویریا کے آخری الفاظ ہاشر کے دماغ میں ایک سوئی کی معنی خوب چکے تھے اور وہ لوگ سے ایسے حاوی ہوئے تھے کہ تکلیف میں بھی انہنی سی جان اس کے دل و دماغ پر حاوی تھی اپنی محبت اور اپنی بے وکوفی اور انا میں کھو چکا تھا ایک انا کو اہمیت دیتے دیتے وہ باقی تمام رشتوں کو کھو چکا تھا اب اپنی اولاد کو کھو کر اپنی زندگی کا واحد سہارا نہیں کھو سکتا تھا یہ فیصلہ اس کے لئے نہایت کٹین تھا کہ وہ اپنی ناجائز اولاد کے سہارے زندگی گزارنے والا ہے لیکن اپنی سزا سے بہتر اسے وہ بچہ ہی لگا تھا اس بچے کو دیکھ کر اسے کم از کم یہ احساس تو تاؤں مر رہتا کہ وہ کتنا بڑا گناہ کر چکا ہے کسی کی آہا بد دعا اپنی اثر کر ہی دیتی ہے کل میرا بچہ ہمارے ساتھ واپس جائے گا پھر دوست بیگم کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی اس پورے ماہ میں کسی نے حاشر کو ایک لفظ دل آزاری کا نہیں کہا تھا لیکن حاشر علی کی ندامت شاہد اب کبھی ختم نہیں ہو سکتی تھی شائعنا کیا ایک بار میں چلی جاؤں ایک نظر ہاشی کو دیکھ آؤں تو شاید میرے دل کو سکون آ جائے مام آپ کیا چاہتی ہے دوبارہ وہاں سے بے عزت ہو کر آنا چاہتی ہے کیا بھول گئی ہے آپ کے کیسے آپ کو اور مجھے اس حویلی سے بے عزت کر کے نکالا گیا ہے اگر آپ کو اپنی عزت نفس کی پرواہ نہیں ہے تو جائیں میں آپ کو روکوں گی نہیں شائعنا کیا تمہارے دل میں اب بھی ندامت باقی نہیں ہے کیا اب بھی تمہیں احساس نہیں ہے کہ ہم دونوں کیا گناہ کر چکے ہیں اوہ مام جشت چل غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہے مجھ سے بھی ہوئی تھی تو کیا میں اب اس غلطی کو سوچ سوچ کر روک لگا لوں نو مام ایمپوسیبل مام لائف میں آگے بڑھنا چاہیے نہ کہ ایک جگہ رکھ جاؤ مام آپ کو مزے کی بات بتاؤ مام مجھے میری پسند کلائف پارٹنر مل گیا ہے مام اوف کیا پرسنلیٹی ہے دل بس اس شخص کو دیکھنا چاہتا ہے توبہ بیگم شائنہ کی صفاقیت دیکھ کر ایک دن سن رہ گئی تھی لیکن اس میں بھی انہیں شائنہ کا قصور نہیں پلگا تھا اس میں اگر کسی کا قصور تھا تو سرسر ان کا ہی تھا شائنہ کو بگاڑنے میں انہوں نے ہر حد پار کر دی تھی شائنہ اب بھی کچھ بول رہی تھی لیکن ان کا ذہن بس اپنے پشتائے میں اُلچھا تھا تیزی سے اٹھ کر وہ اپنے روم کے جانب بڑھ گئی شائنہ نے ہی دیکھنا بھی گوارہ نہیں کیا تھا کہ توبہ بیگم جا چکی ہے یا نہیں وہ اپنے موبائل مگن ہو چکی تھی شکر ہے نشان چلا گیا برنا جب جب میں اس زخم کو دیکھتا مجھے آپ پر غصہ آتا رہتا منتحہ کی بازو پر اپنے ہاتھ کلاؤں جگاتا اس نے منتحہ کی جانب شرارت آمیز نگاہوں سے دیکھا ناممکن باتیں نہیں کرتے گازان منتحہ نے مسکرات ہوئے اپنا ہاتھ کھچا بیوی کیا جادو ہے آپ میں جب جب آپ کو دیکھتا ہوں محبت بڑھ جاتی ہے کیوں اتنا دیوانہ بنا دی ہے کیا اپنے اس دیوانے پر رحم نہیں آتا رحم کیوں منتحہ نے نظر اٹھا کر گازان کی جانب دیکھا رحم اس لیے کہ اتنا زالی کون ہوتا ہے اپنا اتنا اسیر کون کرتا ہے تو اس کے بینہ جینا مشکل ہو جائے منتحہ کے ماتے پر بل نمائے ہوئے کوئی الٹی بات مت کیجے گا گازان منتحہ فوراں رک موڑ گئی گازان نے تیدی سے پیچھے سے بازو کا گہرہ تنگ کیا آج بچنا ناممکن ہے بیوی دیرے سے سرگوشی کیس نے منتحہ پر گرفت سکت کی یقیناً محبت اپنا گہرہ تسلط جمانے والی تھی دیدی ڈیڈو چاہیے تین سالہ آبان صدی کی بقول منتحہ کے بابا کا ڈرامی باز بچہ بیٹھ کے درمیان میں کال پھلائے بیٹھا تھا منتحہ کی حمت اب جواب دے چکی تھی اس چھٹان بھر کے بچے نے منتحہ کی جان حرکان کر کے رکھ دی تھی صبح سے بس ایک دھن سر پر سوار تھی کہ ڈیڈو چاہیے ورنہ فیڈر نہیں پیے گا اور نہ ہی کچھ کھائے گا وہ آ جائیں گے آپ یہ فیڈر تو لے دیکھو آپ نے کچھ نہیں کھایا اب یہ دو تو پی لو اچھا آؤ یہ یمی نوڈلز کھا لو آؤ میرے پاس آؤ نو میں نہیں آؤں گا نو میں میں نہیں آؤں گا منتحہ بیٹھ کی ایک جانب کھڑی التجائی نظروں سے آبان کو دیکھا لیکن ڈیڈو کا لارلہ بس ایک زد پر آر چکا تھا دیدی میں بابا تو بتاؤں نہ آپ نے مالا مو فلا کر ہاتھ باندھیں ماتھے پر بل نمائی کی اس نے منتحہ کو دھمکایا منتحہ کی آنکھیں حیرت سے پھیلی وہ پکڑ رامے باس تھا منتحہ کے اقین ہو چکا تھا کہ یہ بچہ اسے اپنے بابا سے پٹوا کر ہی رہے گا وقت بگدل چکا تھا جنہ سہابان صدی کی تین سال کا ہو چکا تھا اور اتنی سے عمر میں ہی وہ منتحہ کو نیم پاگل کر چکا تھا باب کی دیکھا دیکھی وہ بھی منتحہ کو بیوی کہنے کی کوشش کرتا تھا اور جب پہلی بار اس نے دیدی بولا منتحہ اور گازان کے آنکھیں حیرت سے پھیلی اور ہسی کا نہ رکنے والا توفان شروع ہو چکا تھا گازان نے تو باقیدہ شکر ادا کیا تھا کہ وہ بیوی نہیں کہہ بایا اور اس کی زبان کی لڑکڑا ہٹ نے کم از کم بیوی سے بچا لیا تھا ڈیڈو کو کیا کہنا ہے اور مجھے کیوں مار پڑھواؤگے میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا منتحہ نے مسئلی بیچارگی سے کہا آپ نے یک دم سوچ میوٹو با کہ کیا بہانہ بنائے بولو بھی اب آپ خاموش کیوں ہو گئے منتحہ نے دھیرے سے اس کی جانب قدم بڑھائے لیکن صدا کا چالاگ بچہ پھورا منتحہ کی بڑھتے قدموں کو دیکھ چکا تھا پھل آپ میلے پاچ آ رہی ہے میں نہیں پینا دود آنکھوں کو چھوٹا کیے اس نے منتحہ کو وان کیا آبان میں آپ کو اب تھپڑ لگاؤں گی منتحہ مسئلی گستے سے بولی آبان تو گیا موقع کی تلاش میں تھا دیتا آپ مجھے ماننے لگی ہے بھاں بھاں کر کے اور رونا سٹارٹ کر چکا تھا منتحہ آجیزی سے سر پر ہاتھ رکھ کر کاؤنٹ پر بیٹھی اوف آبان کیوں اتنا تنگ کر رہے ہو گازان کا نمبر ڈائل کرتی وہ آبان کے جانب متوجہ رہی گازان کی آج ایمپورٹن میٹنگ تھی اس لئے وہ آج لیٹ ہو گیا تھا ورنہ آبان کی وجہ سے وہ دو دن میں ایک چکر ضرور لگا لیتا گازان کی محبت نے اس حد تک منتحہ اور آبان کو اپنا آدھی بنا دیا تھا کہ دونوں ماں بیٹا چند گھنٹوں کیلئے گازان سے دور نہیں رہ پاتے تھے حویلی بھی وہ ان تین سالوں میں بہت کم گئی تھی اگر جاتی بھی تو رات سے پہلے واپس آ جاتی تھی اور بعض اوقات وہ حاشر کی گئر موجودگی میں ہی جا پاتی تھی کیا ہوا ڈیڈو کی جان کو گازان کی آواز سن کر وہ تیزے سے بیٹ سے نیچے اترا اور اگدم گازان کی ٹانگوں سے لپٹا منتحہ نے تیکھی نظر گازان کی جانب ڈالی اور خود وارڈروپ کی جانب بڑھ کر پہلے سے سیٹ وارڈروپ کی سامان کو دوبارہ سیٹ کرنے لگی گازان کے گھنی موچھو تلے لگ مسکائے تھے کیا ہوا کیوں رو رہا تھا میرا بیٹا آپ کو کہا تو تھا کہ آج بابا لیٹ آئیں گے پھر ایسے زد کیوں کرتا ہے گود میں اٹھا کر اس نے دھیرے سے آبان کا گھار چوما بیوی بیوی کو کیا ہوا ہے گازان نے مندھم پر تھوڑے گہرے انداز میں کہا ڈیڈو دیدی نے مارا آبان کو اگدم منتحہ کی تھپر والی دھم کی یاد آئی what بیوی یہ کیا کہہ رہا ہے آبان آپ نے آبان کو تھپر مارا گازان مسلی ناراضگی سکویا ہوا منتحہ نے زور سے ورڈروپ کا دروازہ بند کیا اور تیکھی نظر گازان کے مسکاتے چہرے پر ڈالی جو ان تین سالوں میں مزید پرکشش اور مزید سوبر ہو چکا تھا اس کی ہلکی بڑی داری اور گھنی اوچھے روشن چہرے پر خوب جشتی تھی اپنے بیٹے سے ہی پوچھ لے میں نے اسے کیسے مارا ہے منتحہ کے جواب پس نے آبان کی جانت دیکھا جو اس کی کردن میں باہوں کا ہار بنائے چپک کر گوز میں چڑھا ہوا تھا آبان کیسے مارا ہے آپ کی مام نے گازان کے سوال پر اگدم آبان سوچ میں روبا ذہن کی سکرین پر کارٹون کا سین پروشن ہوا ڈیڈو ایشے ایشے مارا ہے اپنی ہاتھ کی پوری طاقت لگا کر اس نے گازان کے گال پر پنچ لگایا آوچھ اگدم گازان سٹ پٹایا اور منتحہ کا کہہ کہا پوٹا ہستے ہوئے وہ کاؤچ پر دراز ہوئی آبان کے ہاتھ کی شدت کچھ زیادہ ہی تھی بیوی آپ آبان کو ایسے مارتی ہے گازان نے اپنے گال کو سہلاتے منتحہ کی جانب دیکھا چھرارتی میں نے آپ کو کب مارا اسے منتحہ نے ہستے ہوئے آبان کو دیکھا رکے میں بتاتی ہوں میں آبان کو کیسے مارتی ہوں کاؤس اٹھ کر وہ گازان کے قریب آئی اور دھیرے سے گازان کے دوسرے گال پر ہلکا سا پنچ مارا اور تیزی سے اسے دور ہٹی آوچ آج یہ ماں بیٹا مجھ سے کون سے بدلے لے رہے ہیں بازو سے پکڑ کر اس نے منتحہ کو اپنے خریب کیا اور اپنی بازو اس کے گردن کے گرد رکھ کر لکھ رکھایا گازان چیٹنگ نہیں کرتے چھوڑے مجھے منتحہ کا سر گازان کے کندے سے لگا اور گردن ہلکی سی پیچھے کے جانب ڈھلکی اب بتائیں کون سے بدلے لے رہی ہیں سرگوشی کے انداز میں اس نے منتحہ کو کہا آپ کو لیٹ آنے کی ہلکی سی سزا دی ہے اور سزا آج بنتی بھی تھی جو آپ کی بیٹے نے آج مجھے ستایا ہیں میں آج اس آ چکی تھی آپ کے اس لائٹزے سے اگر اب بھی آپ نہ آتے تو میں نے آفس پہنچ جانا تھا پھر بے شک آپ کی میٹنگیں کیوں نہ خراب ہو جاتی اوف دھمکی یاد آپ خود شدت سے کر رہی تھی سبت ہوئی ڈیڈو ڈیڈی نے دودو بھی نہیں دیا آبان کی شکوہ بھری آواز نے منتحہ کے چہرے پر گصہ تاری کیا آبان اب میں سچ میں ایک تھپڑ لگاؤں گی منتحہ نے گازان کے بازو سے نکلنا چاہا لیکن اس کی گرہ سخت تھی آبان نے فوراں گازان کے گردن میں مو چھپایا گازان اب چھوڑ دے مجھے اس کو بتاتی ہوں کہ اسے میں نے فیڈر دیا ہے یا نہیں ڈیلیکس بیوی گردن سے بازو ہٹا کر اس نے منتحہ کے گردن کو گردن بازو ہائل کی جلدی سے ریڈی ہو جائے آبان آج پھلے لینڈ جائے گا پہلے فیڈر پھر پھلے لینڈ اوکے آبان یس ڈیڈو تلے اوف گازان آپ آج پھر نو میں بلکل نہیں جاؤں گی ابھی پرسو ہی نواب صاحب گئے تھے مسنوی گھورے سے وہ آبان کو دیکھتے ہو بولی ریڈی ہو جائیں پانچ منٹ ہے آپ کے پاس مزید بہانہ نہیں سنوں گا ریڈی مطلع ریڈی میری پسند آپ جانتی ہیں اپنی پسند سے اسے آگاہ کرتا ہو آبان کو لے کر سمرین بیگم کے کمرے کی جانی بڑھ گیا اور منتحہ چلنے کے سینداز میں وارڈ راپ کی جانی بڑھ گئی کازان کا حکم ٹالنا اس کے لئے ناممکن سی بات تھی بلے لینڈ میں آتے ہی آبان کے چہرے پر رونک چمکی ساری زیدھی آج بلے لینڈ آنے کی تھی بیوی دیکھیں ہمارا بیٹا کتنا فاسٹ ہے بہانے بنا بنانا کوئی اس سے سیکھیں گرین کلر کے خوبصورت سے جوڑے میں ملبوط سر پر ہلکا سا ہجاب ہاتھوں میں گازان کی دیگ گئی چند چوڑیا اور پاؤں میں مناسب ہیلز پہنے وہ گازان کی آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی آبان کی پیدائش تک جس نے ہیلز کو دیکھنے بھی نہیں دیا تھا آبان کی پیدائش کے بعد اسے دوبارہ ہائے ہیلز پہننے پر مجبور کر چکا تھا منتحہ کا دن ہی نہیں چاہتا تھا کہ وہ گازان کی کوئی خواہش دت کریں کچھ گازان کی خواہشات ایسی تھی جب منتحہ آرام سے مان سکتی تھی تکلیف کا ذرا سا بھی پہلو وہ منتحہ کی ذات کو نہیں دے سکتا تھا ہلکی نوک جھونک لڑائی ڈھگڑے ہر میابی میں ہوتے ہیں منتحہ اور گازان کی درمیان بھی اکثر بحث ہو جاتی تھی لیکن ہمیشہ گازان ہی اسے مانانے میں پہل کر جاتا اور یہی چیز منتحہ کو ایک پرسکون راہت بھری زداز کی فراہم کر دیتی محبت کے ساتھ ان دونوں کے رشتے میں عزت بھی تھی آئیں وہاں بیٹھتے ہیں وہ منتحہ کو لئے ایک ٹیبل کی جانیب آیا آبان اپنے فیوریٹ ٹوائز کے ساتھ بیزی ہو چکا تھا منتحہ کا آج کچھ ہلک احساس ہو رہا تھا جیسے وہ کسی کی نظروں کے حصار میں ہے انہیں دو تین بار ادھا ادھا دیکھنا چاہا لیکن کوئی ابھی اسے نظر نہیں آیا جو اسیا چاہے گازان نے اس کے جانب سوالی انداز سے دیکھا جو آپ کا دل چاہیں منتحہ نے مسکرا کر کہا دل تو بہت کچھ چارہ آئے گازان نے دھیرے سے سرگوشی کی دل کی اتنی نہیں سنتے صاحب منتحہ نے ہلکہ سر لپ دانتوں تلے دبایا پر جو اس دل میں ہے اس کی سننی پڑتی ہے بڑی ہی سالی محبوبہ ہے چارو جانب اپنا قبضہ کر کے بیٹھی ہے جوابن کہہ کر گہری نظر اس کے چہرے پر ڈالی بیٹے کے باپ بن چکے ہیں ٹین ایج والی ہرکتیں کم کر دے منتحہ کے الفاظ پر گازان نے ناک کے نتنے بھلائیں what ٹین ایج بیوی not fair یار ہماری عاشقی کو ٹین ایج کی حرکتیں کہہ دی منتحہ محض مسکرائی تھی گازان چلیں نظروں کے چوبن نے آج منتحہ کو اچھا خاصا بیٹین کر دیا تھا کیا ہوا ہے آج آپ کچھ بیٹین سی لگ رہی ہیں گازان نے اس کی بیٹینی نوٹ کی نہیں آج آئے چلتے ہیں اس سے پہلے کہ آپ کا سردد مزید بڑھیں گازان اس کی طبیعت کے پیشن نظر فوراں ڈھا اور اس کا ہاتھ تھام کر پلے رین کے جانب لائے تھا ڈیڈ ہو آبان تیزی سے گازان کے جانب آیا ڈیڈ آپ کو پتہ ہے ایت انتن مجھے یہاں کس کر کے اور یہ چوکلٹ دے کر دے ہیں آبان نے چوکلٹ گازان کے جانب بڑھائی جو کافی بڑی تھی منتحہ کی اگدم سانس رکی اس نے فوراں وہ چوکلٹ آبان کے ہاتھ سے لی آبان میں نے آپ کو کہا تھا کہ کسی سے کوئی چیز نہیں لینی پھر آپ نے کیوں لی منتحہ نے بازو سے پکڑ کر اسے اپنی جانب کھیچا آبان یہ اگدم سہما بیوی لیکس بچہ ہے میں سمجھاتا ہوں آ جاؤ میرا بیٹا آبان کو گود میں لے کر منتحہ کا ہاتھ تھامیں باہر کے جانے بڑا منتحہ کے پاتھے پر ہلکا سا پسینہ نمائیا تھا دو مرتبہ پیچھے دیکھنے کے باؤدنت سے کوئی نظر نہیں آیا پلین لینڈ کے ایڈیا سے باہر نکلتے تھے اس نے وہ چوکلٹ ڈس بین میں فینکی اور گازان کی ہم قدم ہوئی گاڑی کو نظر سے اجھل ہونے تا دو سیاہ آنکھیں یہ منظر نہا تنفر سے دیکھتی رہی چوکلٹ کو ڈس بین میں دیکھ کر مقابل شک محض مٹھیاں بھیج کر رہ گیا مس عریبہ میرے کیبن میں بھیجے میں نے کہا تھا کہ یہ فائل شام تک مجھے چاہیے لیکن انہوں نے ابھی تک کمپلٹ نہیں کی ورکر کو گصے سے کہہ کر اپنے روم کے جانے بڑھ گیا ہاشیر اس کمپنی کو کب سے خیرابات کہہ چکا تھا لیکن اشر کو ایک آوارہ نہیں تھا کہ یہ ہزاروں لوگوں کی روزی کا مسئلہ ان کے وجہ سے خراب ہو اور اس اہم فیصلے میں عریبہ اس کی ہم قدم تھی مس عریبہ سر بلا رہے ہیں ورکر کی آواز پر اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا سر فائل کا پوچھ رہے ہیں جی مس عریبہ اور بہت گصے میں ہیں عریبہ نے بے ساختہ مو بنایا جانتی تھی یہ اس کا روم میں بلانے کا کوئی بہانہ ہے اوکے میں جاتی ہوں فائل لے کر وہ اشر کے روم کے جانے بھائی اور دھیرے سے نوک کر کے اندر کی جانی بڑی سر یہ فائل کمپلیٹ ہو چکی ہے اور میرا ٹائم بھی آف ورٹو کر مجھے دیر ہو جائے گی شام تک حویلی پہنچنا ہے پروفیشنل انداز میں کہہ کر وہ فائل ٹیبل پر رکھ کر دروازے کی جانی بڑی لیکن اشر کی گرفت نے اس کو کٹی ڈال کی طرح پیچھے کے جانے کھسکایا مس عریبہ اتنی بھی کیا چلتی ہے مجھے بھی گھر ہی جانا ہے بازو کو ہلکا سا کمر کے پیچھے موڑیں اس نے عبر اٹھکا کر کہا سر یہ کیا بتتمیزی ہے یہ آپ کا گھر نہیں آفیس ہے اور میں آپ کی بیوی نہیں سیکرٹری ہوں عریبہ کل رات سے اشر سے ناراض تھی اشر کی فرمائش پر کل شام اس نے سپیشل لزانیا بنایا تھا جسے اشر اچھی طرح ہڑپ کر کے ایک طلب تاریخ کبھی نہیں بولا تھا اور یہی عریبہ کے تیش کے وجہ تھی صبح بھی اس نے مو فلا کا سارا سفر تیگ کیا تھا بیوی نہیں ہے تو آج ذرا سیکرٹری کو ہی لفٹ کروا دیتے ہیں ڈیٹ پر چلیں گی آنکھ کو ہرکا سا بلنگ کر کے اس نے عریبہ کے جانب دیکھا ہر شیئر یوں آئی ویل کل یوں ایک دم اپنا ہاتھ چھڑا کر وہ اس پر جھمتی مس عریبہ کیا ہو گیا ہے کیوں شریف آدمی کی عزت کی وارٹ لگا رہی ہے اس کے ہاتھ اپنے چہرے سے ہڈا کر کابو کیس نے چھرارت آمیز رہجے میں کہا آمی کو بتاؤں گی ان کے بیٹے کی کارنامے دیکھتے ہیں کہ کیسے آپ کی زبان بن ہوتی ہے عریبہ نے دھمکی آمیز انداز میں کہہ کر بازو کو جھٹکا دیا لیکن اشر نے اسی بازو کو جھٹکا دے کر اپنی وزید قریب کیا کیا بتاؤں گی کہ میرا بہت بہت رومانٹک ہے یا پھر یہ کہ مجھے آفیس میں چھڑتے ہیں یا پھر یہ کیا می آپ کا بیٹا مجھے ایک دم عریبہ نے اس کے سینے میں مو چھپایا سٹاپ اٹ اشر بہت بے شرم ہے ہاں وہ تو میں بہت زیادہ ہوں باہر گوریوں کے ساتھ کافی ٹائم سپینڈ کیا ہے سرگوشی کے سینے انداز میں اس نے عریبہ کو مزید چڑھایا اشر اب میں رو دوں گی عریبہ نے ازلی دھمکی دی کیا میرے انہیں دوں گا ہلکے پین اپ زدہ بالوں پر لب رکھتا وہ گویا ہوا لزانیا بہت بہت ٹیسٹی تھا دل چاہ رہا تھا بنانے والے کہ ہاتھ بکھا جاؤ تاریخ اس لئے نہیں کیونکہ میں ہاتھ بکھا سکتا تھا اس لئے رات تاریخ کو سائٹ پر رکھ دیا تھا آج اس تاریخ کو میں اپنے انداز میں کروں گا کمر کے گرد گرہ ڈال کر اس نے ہلکا سا عریبہ کو خود میں ویٹا بے شرم عریبہ محض یہی کہہ سکی یہ آج الگ سا احساس کی ہو رہا تھا ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی میرا پیچھا کر رہا تھا آبان کو چوکلٹ آخر کون دے سکتا ہے کہیں ہمدان نہیں وہ کیسے آ سکتا ہے ان تین سالوں میں ہمدان کا فون بہت کم آتا تھا سمرین بیگمی بعض اوقات فون کر لیتی تھی لیکن گازان نے بہت کم رابطے بحال کیے تھے منتحہ کی اس دن والی حالت گازان کے دن میں ہمدان کے لئے ناراض کی بڑھا گئی تھی معافی کا اکثر اوقات ذکر کر کے وہ گازان کو معافی کی جانب لاتا لیکن گازان چاہا کر بھی اس بات کی جانب نہیں آتا اپنی نرم روی سے وہ ان تین سالوں میں گازان کا دن ہلکا سا نرم کر گیا تھا لیکن گازان نے اسے یہاں آنے کے لئے دوبارہ نہیں کہا تھا یہ بھی ایک طرح منتحہ کے لئے سکون کا باز تھا لیکن آج نہ جانے اسی احساس کی ہو رہا تھا کہ وہ نظرے ہمدان کی ہی ہے حالانکہ منتحہ اس شخص کو دیکھ نہیں پائی پر اسے ہلکا سا شک ہوا تھا لیکن اس شک پر وہ فیلحال یقین کی مہن نہیں لگا سکتی تھی گازان کو بتا دو سمجھ نہیں آ رہا کیا کرو سوال اور جواب کے تانی بانے میں اور جی وہ آبان کو سلا رہی تھی جب گازان کا ہاتھ اپنے بازو پر محسوس ہوا سوئی نہیں آپ گازان کی آواز سن کر وہ ہلکا مسکہ آئی آپ بھی تو جانگ رہے ہیں منتحہ نے کروٹ کے بل لیٹے ہی جواب دیا بس آپ کو پیچھائیں دیکھ کر میری آنکھ بھی کھل گئی جانتی ہے نا اس بازو کو آپ کی عادت ہے منتحہ کے سر کو اپنے بازو پر منتقل کر کے اس نے دھیرے سے کہا آبان کو سلا رہی تھی دھیرے سے کہ کر وہ گازان کی بازو پر سر رگ گئی کوئی پریشانی ہے گازان نے دوبارہ پوچھا نہیں گازان بس آج سر درد ہیں ہلکہ سر سے نین بھی نہیں آ رہی اب آ جائے گی بالوں میں انگلیوں کا لفظ جگا کر اس نے منتحہ کی پیشانی پر ایک پور نور سا بوسا دیا جی مجھے بھی لگ رہا ہے اب آ جائے گی مسکرہ کر کہتی وہ آنکھی مون گئی گازان کی قربت میں تمام پریشانیاں ہوا میں مولنک ہو چکی تھی اگرچان ولی سو گیا ہاشر نے دروازے میں کھڑے ہو کر اگرچان کو پکارا نو بابا میں اگرچان کو شلا رہا تھا ولی کی آواز پر ہاشر کے پرکشش چہرے پر مسکرات نمودار ہوئی آپ سوئے نہیں دس بچ چکے ہیں اور آپ اب تک جاگ رہے ہیں بابا اگرچان کو نینی نہیں آ رہی تھی تو میں نے تہاتے میں لوری شنانا جیشے آپ مجھے شنانتے ہیں گزرتے وقت کے ساتھ اگرچان مزید پورے ہو چکے تھے ابی جان کہاں ہیں وہ ہنین کے پاس ہیں وہ بھی آج ضد کر رہا تھا کہ اگر اگرچان ولی کے پاس ہے تو وہ اپنی ابی جان لے گا بس لے گیا اپنے روم میں اگرچان نے چلے ایک نظر ولی کی جان دیکھ کر اس نے پوچھا جی بابا چلے دیرے سے گال پر لب رکھ کر اس نے چلنے کشارہ دیا ولی کی معصومانہ سب پیار دیکھ کر ہاشر نے قدم آ کے بڑھائیں بابا لب یو ولی کے الفاظ ہاشر کے قدم روکے اس نے اچمبے سے ولی کی جان دیکھا تو اس کی گردن میں موٹ چھپا گیا تین سال میں بہت کچھ بدلا تھا ہاشر کی زندگی بدلی تھی ہمدانی کھاندائیں کی کچھ بختی واپس لوٹی تھی اشر کی زندگی بدلی تھی وہاں سب کچھ بدلا تھا اپنی زندگی کا مہور ہاشر نے ولی کو بنا چکا تھا اور اس مہور کے سہاری وہ آج زندہ تھا ولی کی معصومیت نے ہاشر کو اس کا سب بڑا دعاق بھی بلا دیا تھا ہاں کبھی کبھی یہ سچ اس کی اندر کی خلش کو ظاہر تو ضرور کر دیتا کہ وہ اس کی ناجائز اولاد تھے لیکن اپنے رب سے تعلق کی مضبوطی نے اس کی زندگی میں زیادہ تو نہیں تھوڑا آسانی ضرور کر دی تھی ناجائز ہونے میں ولی احمد کا کوئی قصور نہیں تھا یہ نے گھر والوں کو خصوصی منع کیا تھا کہ اس کے مجرم کو مت تلاش جائیں اپنے خاندان کی مزید بدنامی وہ ہرگز نہیں چاہ سکتا تھا بابا ووک کریں ولی کے سوال پر وہ ہوش کی دنیا میں واپس لوٹا نو ولی عریبہ چچی کو اگر پتا چلا کہ آپ جاگ رہے تو پھر آپ کو punish ملے گی دیر سال پہلے عریبہ کی ماں کی موت کے بعد عشر عریبہ کا سادگی سے نکاح ہو چکا تھا ولی کی عادی ذمہ داری عریبہ اور ماریہ نے دونوں نے عادی سنبھل لی تھی نو بابا مجھے punish نہیں چاہیے چلے لوم میں چلے چٹی بیٹ بیٹ punish دیتی ہے ولی تیزی سے بولا عریبہ بعض وقات اسے درانے کیلئے مسنری سختی کر جاتی تھی جس کی وجہ سے ہی ولی کی شرارتیں تھوڑی کم تھی ورنہ وہ نین اور وہ دونوں گھر میں ایک طوفان بد تمیزی مٹا کر رکھتے شریر کہیں کا حاشر نے دیرے سے بال بکھر کر اسے لی روم کے جانب بڑھ گیا آبان کہا ہے منتحہ آج نظر نہیں آیا ناشتے سے فارغ ہو کر سمرین بیگم نے منتحہ سے استفسار کیا موم لون میں ہے اس کے بابا ایک نئی مسئبت لے کر تو آئے ہے اس کے ساتھ کھیل رہا ہے کلی گازان اس کے لئے وائٹ کلر کی پیاری سی کیٹ لیا تھا بکول آبان کیس نے کانٹوز میں ایک پیاری سی کیٹ دیکھ لی تھی اب اسے وہی چاہیے تھی کازان آبان کی کوئی بات ٹال دی ناممکن سی بات تھی چلو اچھا ہے اس بہانے کمس کم کارٹون سے تور ہوگا دیکھا نہیں تھا کارٹون دیکھ دیکھ کر کارٹون جیسی حرکت کرنے لگا تھا جی موم یہ بھی اچھا ہے پر وہ کیٹ بس آبان پھر اس کے لئے دیوانہ ہو جاتا ہے پھر کپڑوں کا جو وہ حال بگاڑتا ہے بار بار مجھے چین کرنا پڑتا ہے کوئی بات نہیں چند دن منتحہ اگدم سہمی موم آبان تیزی سے وہ باہر کی جانی پڑی آبان کی چیخ اب بھی آ رہی تھی منتحہ تیز قدموں سے لون کی جانی پڑی لیکن یگدم اس کے قدم تھمیں سامنے مونجھے لمبے شخص جس پوشت منتحہ کی جانی تھی آبان کو اونچا اٹھایا ہوا شخص اس شخص کا چہرہ بھی نہیں دیکھ پائی اس کی ساری توجہ آبان کی جانی تھی جو اب بھی اس شخص کے بازو کی مزہ سے اونچا تھا جیسے وہ اٹھا رہا تھا منتحہ نے اگدم اس شخص کی بازو پر بار کیا اس شخص کی نظر مقابل شخص کے چہرے کی جانی تھی اور آنکھیں حیرت سے پھٹی الو ساکت ہوئی سمریند بیگم بھی ان کے قریب آ چکی تھی گارڈ کیا دیکھ رہے ہو آبان کو بچھاؤ پر گارڈ دور ہی کھڑے تھے چھوڑو میرے بچے کو کون ہو تُ رک جاؤ خدا کے لیے آبان کو اس نے نیچے کر کے گود ملیا اور سمریند بیگم کی جانی مڑا سمریند بیگم کی حالت وہی تھی جو منتحہ کی تھی منتحہ کا چھرہ اگ سفید ہوا حمدان بے سافتہ سمریند بیگم کی مو سے سرگوشی کی طرح نکلا اور چھرے پر خوشی نمیعہ ہوئی منتحہ نے جھپٹ کر آبان اسے کھینچا اور اپنی بازوں میں تبوچا آبان کی ہچکی بن چکی تھی یہ کیا حرکت ہے تمہاری عمد کوئی میرے بچے کو ہاتھ لگانے کی کیا حالت ہو گئی منتحہ اگدم چیخی تھی ہمدان شیطانی سا مسکر آیا اور سمریند بیگم کی جانی بڑا ایک طرح سے اس نے منتحہ کی بات کا ہوا موڑایا مام کیسی ہے ان کے گلے لگ کر اس نے ان کے سر پر لب رکھے شریر ابھی تک حرکتیں نہیں صداری کوئی ایسے بھی کرتا ہے بچے کی جان ہی نکال دی دیکھو کسے سہم گیا ہے اور تم کب واپس لوٹے مام اسے دراصل اپنے چاچو کا پتہ نہیں تھا تو سوچا اسے بتا دو کہ آبان کے ایک چاچو بھی ہے منتحہ کی گوٹس اس نے زبردستی آبان کو لیا آبان دوبارہ چکھا تھا دی دی لیکن حمدان اسے کابو کر چکا تھا کیسی ہے بھابی جی آبان کی گال پر بوسا دے کر اس نے ایک نظر چکے حمدان مجھے دو اسے یہ رو رہا ہے اس کے بابا اس کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتے حمدان کی گود سے اس نے زبردستی آبان کو کھیچا اور اسے گود میں لیے اندر کی جانب بڑھی آبان منتحہ کی کندے سے چپکا حمدان کی گسیلی نظروں سے گھورتا ہوا منتحہ کے ساتھ اندر بڑھ رہا تھا حمدان نے اس کے گسیلی نظرے دیکھ کر اس پر فلائم کی آبان نے فورا مو نیچے کیا آئی موم اندر چل کر بات کرتے ہیں سمرین بیگم کے گلد بازو ہائل کیے وہ انہی لئے اندر کے جانب بڑھ گیا تم کب آئے اور بینہ بتائے کیوں آئے گازان کی آواز میں تھوڑی سکتی تھی گازان بھی ہمدان کو گھر میں دیکھ چھونکا لیکن اس وقت تو سرسری سا مل کر اوپر کی جانب بڑھ گیا دوبارہ ہمدان ہی کازان کو لون مل آیا تھا بھائی بس اب مزید وہاں نہیں رکھ سکتا اور میں اپنی گلتی صدھار نے یہاں آیا ہوں اب پلیز مجھ سے بے اتنائی نہ بڑھتے جانتے ہے نا میں آپ کے بغیر نہیں ٹرے سکتا یہ چار سال مجھے پتہ ہے میں نے کیسے گزارے ہیں آبان کو دیکھنے دیکھنے کو بھی ترز گیا تھا گازان کا ہاتھ تھامے وہ دلگیر لہجے میں بولا بھائی کیا پرانی بات اور خبول نہیں سکتے ہمدان نے گازان کے نرم دل پر مزید پانی پھیکا گازان نے ہلکہ سا ہاتھ پر دباؤ دیا اور ہمدان کے گلے رکھایا بھائی میں جانتا تھا آپ مجھ سے دور رہے نہیں سکتے شدہ تاہیستہ پہچان لے بس وہ زرہ الگ ٹائپ کا بچہ ہے کسی سے جلدی اٹیج نہیں ہوتا شاید تم سے اٹیج ہو ہونے میں بھی اسے وقت لے خیر تم ریسٹ کرو تھب گئے ہو ہمدان کو مسکر آ کر الویدہ کہتا ہو اپنی کمرے کی جان بڑھ گیا گازان کیا ہوا آپ خاموش کیوں ہے کیا سب ٹھیک ہے گازان کو کافی دیر سے بیٹ پر ٹٹ لٹا دیکھ کر منتحہ فکر سے گویا ہوئی ہم سب ٹھیک ہے آپ سوئی نہیں آج گازان نے بے تکا سوال کیا آپ بھی نہیں سوئے منتحہ نے جواب سوال کیا گازان خاموش منتحہ نے ہاتھ تھام کر گازان کے پاس جگہ بنائی اور ہاں میری وجہ سے ٹینشن مت لے میں اسے ماف کر چکی ہوں اور جیسے وہ آپ سے معافی مانگ رہا تھا آپ بھی اسے ماف کر دے گازان چار سال ہو گئے ہے اس وقت وہ لاوبالی تھا لیکن اب شاید صدر چکا ہے لیکن پھر بھی میں احتیاط کروں گی کہ اس کے سامنے کم آیا جا کروں اور آپ بھی اسے ماف کر دے بجو سے ہی گلتی ہوتی ہے اور میری فکر تو آپ بلکل بھی مت کریں میری حفاظت کے لئے تو اب میرا بیٹا ہی کافی ہے منتحہ نے مسکرات کے سن کہا گازان نے ایک چکی تھی جمیل کے تشدد نے اس کے چہرے پر درندگی کے ایسے تاثرات نشان چھوڑے تھے کہ چاہ کر جیہ انہیں ختم نہیں کر پائی تھی ایک سال وہ اس کے قید میں رہی تھی پھر ایک دن جویریا کی خوش بکتی تھی کہ وہ جمیل کے سر پر گہرہ وار کر کے بھاگی تھی چند مہینے ماں کو تلاش کر کے وہ جمیل سے چھپتے چھپاتے ایک پسماندہ علاقی میں جا بسی پیسے تو اس کے پاس پوٹی کوڑی نہیں تھی جیہ کی امنی کچھ پیسے اپنے پاس ساتھ لائی تھی جن سے ان کا ایک وقت کھانا پورا ہو پاتا اس کی کوئی اس کے محبت کے جال میں نہیں فس سکتا تھا گزرتے وقت نے جیہ کو اس کے کیے کفل تو دے دیا تھا لیکن شاید جویریا ان لوگوں میں سے تھی جن کو خدا دنیا میں ہی سزا دے دیتے لیکن وہ اس سزا سے بھی عبرت حاصل نہیں کرتے کھ خدا سکتے لیکن اکڑ اب تک سلامت تھی بازان کی بریشانی وقت کے ساتھ زائر ہوتی گئی حمدان کی مطانت اور خوش آمیز رویہ نے بازان کو کچھ حد تک بے فکر کر دیا تھا منتحہ نے بھی اس میں واضح تبدیلی دیکھی تھی نظر چھکا کر بات کرنا بھابی جی کہنا گرز عدب کے سارے تقاضے اوپورے کر رہا تھا منتحہ بھی بے فکر ہو چکی تھی کہ شاید وہ ٹھیک ہو گیا ہے آبان کے ساتھ وقت گزار گرز نے آبان کو کافی حد تک اپنے ساتھ اٹیج کر لیا تھا موم یہ بھابی کو دیدی کیوں کہتا ہے اس وقت بھی آبان تیز ہو گد گد کے سن اس نے آبان کو ہس آیا بلکل ایسا ہی شرارت میں اس نے اپنے چاچو کو پیٹھے چھوڑ دیا ہے تم بھی اتنی شرارت نہیں کرتے جتنی آبان کرتا ہے دادی چاچو عشوت زیادہ چھوڑتے تھے اس لیے نہیں کلتے تھے زیادہ شلالت آبان کے جواب پر دونوں کا کہکہ اکھٹا گونجا تھا ہائیں کیسی ہو میسی ٹون کی آواز سنکر شائنہ نے تیزی سے موبائل اٹھایا سامنے حمدان کا میسیج دیکھ کر اس کا چہرہ خوشی سے چمکا تم کیسے ہو تم حمدان نے غصے والا ایمیجو بھیجا اپس you know what مجھے عادت ہے میں سب کو تم ہی کہتی ہوں اس لئے تم ہی کہوں گی اس کے تفصیلن جواب دینے پر حمدان کے ماتھے پر تیوری چڑی من ہی من میں اسے گالی دیتا اور نورمل ہوا تمہارے موہ سے تو چکا تھا حمدان اچانک اس کے لائف میں ہوا کا جھوکہ بن کر آیا اور آتے ہی مکمل طور پر چھا گیا تھا شائنہ تو تھی ہی صدا کی چال باز لڑکی حمدان نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا شائنہ نے اس سے بڑھ کر مزید بڑھایا یوں ان دونوں کی دوستی ہوتی چلی گئی اپنی باتوں سے حمدان اس سے کافی کچھ اگلوا چکا تھا ارے بھابی جی آج تو قیامت ڈھا رہی بندہ ناچیز تو فنہ ہو رہا ہے آپ کے اس روپ پر اور اگر بڑے بھائی یہ حسین روپ دیکھیں گے تو وہ تو گھائل ہو جائیں کیا اب آج اپنی اوقات واضح کری دی تھی منتح روپ اٹھے سے پھیل آیا اور چہرے پر بے ساکتا شدید نفرت کا تاثر برا لگتا ہے بھابی جی آپ میرا positive روپ دیکھ کافی ریلیکس ہو گئی تھی اس لئے سوچا اپنا اصلی روپ آپ کو دکھا ہی دو شیدانیت ہندان گلازت شاید تمہاری رگ رگ میں ہے کیا بھابی جی اتنی بھی کیا چلتی ہے دیور کو اتنا تو حق دیں کہ آپ کو جی بھر کے دیکھ سکے عجیب لو فرانہ انداز میں کہہ کر اس نے مندھا کہ جان خوشک کی اتنے سالوں میں یہ دیدار نصیب نہیں ہوا اور آج اتنے سالوں بعد یہ دیدار نصیب ہوا ہے بکواز بند کرو ہندان کتنی گلازت بھری ہے تم میں لگتا ہی نہیں تم گازان کے بھائی ہو اب تو خدا رہا صدر چاہو کیوں لوٹ کر آئے ہو کیوں میری زندگی تباہ کرنے پر تلے ہو کچھ تو خوف خدا کرو بھابی ہوں تمہاری عزت ہوں تمہارے بھائی کی لیکن شاید تم رشتوں کا احترام بھول چکے ہو بہت اچھے سے آتا ہے مجھے رشتوں کا احترام کرنا آپ ایک موقع تو دیں احترام کی ساری حدے پار کر دوں گا اپنی گردن پر ہاتھ پھرتے اس نے منتحہ کو سر سے پاؤں تک دیکھا دلی دل میں اس نے کسی آ جانے کی دعا کی تھی ہمدان خدا کا واسطہ ہے بخش دو مجھے اس نے بھائی کہ سوچ لو دونوں ہاتھ ٹوڑ کر اس نے بے ساختہ التجا کی شرم گیرت سب ختم ہو چکی ہے تمہاری مجھے مجبور مت کرو کہ میں دوبارہ گازان کو تمہاری حرکتیں بتا دو اور تم ان کی نظروں میں گر جاؤ ان کا مان توڑو سنبھل جاؤ کیسے بخش دو بھابی جی تمسکرانا مسکرائز نے منتحہ کو مزید تکلیف میں دھکیلا یہاں یہاں اس کال پر تھپڑ مالا تھا کہنے کہ تو پانچ سال گز چکے ہیں لیکن تکلیف ویسی ہی پہلے دن کی طرح تازہ ہے جب جب تمہیں دیکھتا ہوں تکلیف مزید شدہ سے محسوس ہوتی ہے اور تم کہتی ہو بخش دو کبھی نہیں کبھی نہیں منتحہ اور بھائی کی تو آپ فکر نہ کریں انہیں آپ ہوں کریں حق ہی نہیں ہے ونہ اپنے ہاتھ سے مٹاتا غلیز بکواس کرتا منتحہ کی جان اندر تک خوشک کر گیا تھا عجیب بے بسی میں گری وہ اسے جاتا دیکھتی رہ گئی ہندان کی غلیز بکواس سے منتحہ کا دماغ گھوم رہا تھا چند دن عزت سے گزار کر اس نے اپنی اوقات آج پھر دکھا دی تھی صدق کے نرم دن منتحہ اپنی نادانیوں سے معصوم سمجھ رہی تھی لیکن شاید اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ معصومیت کی آر میں چھپا بھیڑیا ہے جو اس تباہ برباد کر دے گا جس کی شروعات آج اس نے کی تھی ست چکر تھا کی زیدی نیچر کا اسے اچھی طرح اندازہ تھا دی دی چاچو تے پاس جاؤ آبان کی آواز اسے ہوش کی دنیا میں اپنی کہاں جانا ہے منتحہ نے ماتھے پر تیری چڑھائے اس سے پوچھا چاچو تے پاس جاؤ آبان کے معصوم سے سوال نے منتحہ کو مزید قصہ دلائی چپ کر یہاں بیٹھو اور اپنے ٹوائز کے ساتھ کھیلو سختی سے کہہ کر اس نے آبان کو بیٹ پر بٹھایا اور چند کھلو نے اس کے پاس رکھے آبان نے ہاتھ سے دور فینکے مجھے چاچو تے پاس جانا ہے آبان کے رونا سٹارٹ ہو چکا تھا آبان اب آپ مجھ سے مار کھائیں گے ایک دم اس کا دل گھبر آبان موکہ دیکھ روم سے نکل چکا تھا گسے کی شدید لہر منتحہ کے دماغ سے اُتھ بیٹا آپ آبان کو کیوں ڈاٹ رہی تھی روتے میں میرے پاس آیا ہے کیا کیا ہوا آپ کھائیں کیوں اتنا فکہ فکہ سا ہے کیا سب ٹھیک ہے موم بس کل سے چکر اور مطلی محسس ہو رہی گازان صبح گئے بھی رہے تھے کہ ڈاکٹر کے پاس چلتے لیکن ان کی ضروری دینا مونتہ کا مانتہ چنکر انہوں نے اسے ہدایت دی تھی بیوی کیا ہوا آج آپ بہت خوش لگ رہی ہے مونتہ کی خوشی چہرے سے ظاہر تھی نہیں غازان آپ کو ایسا کیوں لگ رہا ہے نظر چھکائے منتہ نے دیرے سے کہا بس لگ رہا ہے جیسے بہت بڑی خوشی ملی ہے کمر سے جگڑے اس نے منتہ کو قریب کیے گال پر لب رکھے منتہ یک لگ کانپی آبان چاک رہا ہے منتہ نے دیرے سے کہہ کر اس کی توجہ سامنے دلوائی جہاں آبان اپنے کھلونوں میں کھلنے میں مگن تھا اچھا ہے نا بیوی آبان پہ دیکھ لے کہ اس کے بابا اپنی بیوی سے کتنا پیار کرتے ہیں گازان منتہ کی آنکھیں اگدم فیلی آبان بیٹا ادھر منتہ نے اگدم اس کے موہ پر ہاتھ رکھا اور خود اس کی قربت سے دور ہٹی منتہ دور نہیں گازان نے بیس آکتا اسے دوبارہ قریب کیا اور شدت سے باہوں میں جھکڑا نجانے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ آپ دور جانے والی ہیں منتہ کے کار میں سرگوشی کر اس نے بیس سکتا منتہ کو دہل آیا گازان آپ ایسا کیوں سوچ رہے میں کیوں آپ سے دور جاؤ گی میرا سکون چین ان باہوں میں ان محبت بھری باہوں میں چھوڑ کر آپ کی بیوی کہاں جائیں گی منتہ نے دیرے سے بازوں پر ہاتھ رکھ کر گازان کی پریشانی رفع کرنا چاہی لیکن شاید آج گازان کی دل کو بے سکونی لگ چکی تھی منتہ کا مدھر بھرا اظہار بھی یہ پریشانی کم نہیں کر پایا تھا مجھے سمجھ نہیں آتی شانی میں بھائی کو یہ حقیقت کیسے بتاؤ اگر میں بھائی کے بارے میں کچھ کہا تو مجھ پر الزام لگائیں گے بات ادوری چھوڑ کس نے کن آکھیوں سے پیچھے کی جانی دیکھا مات مسلطہ وہ فون پر شانی سے مہ گفت گو تھا بھائی کو اگر میں بتانا بھی چاہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے وہ یقین نہیں کریں کیونکہ انہیں لگتا ہے جھوٹ بول رہا ہوں مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ انہوں نے بھائی سے یہ حقیقت چھپا کیسے لی بھائی کی گہری محبت کے باوجود انہوں نے بھائی کوئی حقیقت سے آگا نہیں کیا حمدان کس حقیقت کی بات کر رہے ہو گازان کی آواز سن کر اس کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ کر نیچے گرا بھائی آپ یہاں کیسے حمدان اکدم بکلایا میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں کہ منتح کے بارے میں کیا بول رہے تھے گازان دوبارہ سختی سے گویا ہوا کچھ نہیں بھائی حمدان جانتے ہو نہ جھوٹ سے مجھے کتنی نفرت ہے بولو تم منتح کا نام کیوں لہے تھے اور کسی گئے شخص کیا بتانا چاہتے تھے بولو حمدان اس کی خاموشی دیکھ کر گازان سختی سے گویا ہوا بھائی غازان حمدان نے سر جھکا کر لب دبایا بھائی بھائی پہلے سے کسی کے نکاح میں تھی غازان کے سر پر گویا دھماکہ ہوا کیا بکواز کر رہے ہو حمدان ہوش میں شدہ زندگی میں پہلی مرتبہ تھا جب غازان کی آنکھ میں ہلکی سی نبی ابری تھی پانچ سال میں یہ پہلی مرتبہ تھا کہ غازان کو منطقہ کے جانب سے ایسا گہرہ زخم ملا تھا جو اس کے دل کو قیل ٹکڑوں میں تقسیم کر گیا پانچ سالہ زندگی کا لکسی ہی قیفیت میں اس نے حمدان سے استفسار کیا بھائی یہ منطقہ کی قزن شائنہ نے مجھے سین کی تھی ان کا نکاح چھوٹی عمر میں ہو چکا تھا بھائی تین سال پہلے میں یہی حقیقت آپ کو بتانے والا تھا جسے آپ نے سنے بھائی مجھے گھر سے نکال دیا بابی جھوٹی اور دھوکے باس ہیں اس دن دے انہوں نے ٹراما کیا تھا جھوٹ کا گہرہ آوار اس نے گازان کی دماغ پر کیا شیٹ آف حمدان منطقہ کے بارے میں کچھ بولنے سے پہلے سوچ لینا جھوٹ بڑا دھوکا دھاڑ سے دروازہ کھولے وہ اندر آیا اور آتی اس نے سختی سے استفسار کیا وہ جو ہمیشہ اسے بیوی کہتا تھا منطقہ نام سنکر وہ سہمی تھی جانتی تھی گزان اور ناراضگی میں اس کے نام سے پکارتا تھا اور یقینا آج میں کچھ غلط ہوا تھا اتنی بڑی حقیقت آپ نے مجھ سے چھپائی مجھے آپ سے امید نہیں تھی منطقہ سلطان کیا ہوا گزان سب ٹھیک تو ہے بکھلاتے اس نے مقابل سے پوچھا کیا ہوا بلکہ یہ پوچھے کیا نہیں ہوا گصے سے دوبارہ وہ دھاڑا تھا آپ پہلے سے شادی شدہ تھی کسی کے نکاح میں تھی اتنی بڑی حقیقت چھپائی مجھ سے بولے وہ جو اسے سرپرائز دینے کے چکرمی تھی آج زندگی میں ہی اسے سرپرائز دینے والی تھی منطقہ کا خون خوش گھوا جس حقیقت کو پچھلے چار سالوں سے خود سے چھپاتی آئی تھی جس حقیقت کو اس نے دل کے کونے میں کفر ڈالے دفن کیا تھا آج بھیانک روپ دھارے اس کے سامنے آئی تھی اپنی زندگی سے ختم ہوتی محسوس ہوئی ایک نظر بیٹ پر لیٹے اپنی مطائن جان پر ڈالی جو ان سب سے بینیاز گہری نین کے مزے لے رہا تھا منتحہ بولے جواب دے دونوں بازو جنجوڑے اس نے لہو رنگ آنکھیں منتحہ کی آنکھوں میں گاڑی تھی نظر ملانے کے آج وہ قابل نہیں رہی تھی نہیں خازان نہیں ایسا کچھ نہیں ہے آپ کو غلط فہمی چھوٹ مت بولنا منتحہ جانتی ہے نفرت ہے مجھے چھوٹ سے چار سالوں میں آپ یہ نہیں جان پائی بتائیں منتحہ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا ابھی اسی وقت تلاغ دے دوں گا سچ سچ بولے سچ بولے منتحہ مقابل کے موہ سے یہ منحوس لفظ اسے زندگی کے چار سال پیچھے اس عذیت بھرے لمحے میں لے گیا مجھے جواب دے منتحہ میرا فیصلہ آپ کے جواب کا منتظر ہے غازان سنے پلیز میری بات سنے تلاق نہیں بھاری اس کی بھری آواز اس کے نے ظالم کو پکارا تھا منتحہ ہاں یا نہ میں جواب دے غازان میری بات تو سنے منتحہ آپ کو سنائی نہیں دے رہا ہاں یا نہ ایک دھاڑ کے ساتھ اس نے اپنی بات دھرائی جان کرنی کا لمحہ کیا ہوتا ہے آج منتحہ کو دوسری مرتبہ محسوس ہوا تھا اس کی زندگی کا فیصلہ اس کے ہاں یا نہ کے منتظر تھا بھاری ہوتے سر کو اس نے ازبات ملایا اور آنکھیں سکتی سے میجے تھی پلکوں کی باہر سے آنسو تیزی سے نکلے تکلیف وزیعت اس کے رگ و پی میں سرائیت کر گئی اچانک اپنا گال سے چلتا ہوا محسوس ہوا تھا گازان کے بھاری ہاتھ نے اس کے مو پر نشان چھوڑا تھا خون کا زائقہ مو میں گلا تھا اور لکھڑا کر زمین پر گئی تھی بینہ کچھ بولے وہ کمرے سے نکلتا چلا گیا منتحان کے آنکھ حیرت سے پھٹی پہلا موقع تھا کہ گازان صدی کی عورت کو عزت کا درجہ دینے والا شخص اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھا گیا تھا اپنی تکلیف نظرانداز کی و تیزی سے اٹھ دے دی تھی حال کہ دروازے کے قریب اس کے قدم تھم چکے تھے باہر جا کر اپنی عزت کا تماشا نہیں بنا سکتی تھی غازان ایک مرتبہ تو سن لے روتے بے ساختہ دروازے کا سہار علی زمین پر بیٹھتی چلی گئی کیسا لگا بھابی جی میرا سرپرائز اسے اپنے پیچھے منہوس آواز سنتے ہی زبط کی لاری چہرے پر فیلی تھی ہتیلی سے آنسو پونٹے اوٹھی تھی اس کے قریب سے گزرتی کمرے کی جانت بڑھ گئی پیچھے اسے حمدان کا بھاری کہکہ سنائی دیا تھا تھکے قدموں سے چلتی اندر آئی حواس اس وقت منجمیت تھے سائیں سائیں کرتا دیواغ اس کے ذہن میں ہتوڑے برسا رہا تھا آج منطح سلطان کو صحیح معنو میں زندگی ہاتھ سے فسلتی محسوس ہوئی گال کا درد اتنا نہیں تھا جتنا دل درد بڑھ چکا تھا آبان اب بھی گھر نیل میں تھا ماں پر گزری قیامت کا اسے علم بھی نہیں تھا اجنبیت سے بھرپور آنکھوں سے اس نے کمرے کو دیکھا یقلق اسے لگا ہو کسی جنگل میں بیان باہ آج شیطانوں کے مقابلہ کرنے کے لئے کھڑی ہے زبط کا پیمان چھلکا مو سے پھر بھی کچھ نہیں نکلا لیکن آنکھ سے آنسور قطار در قطار ایسے بہر رہے تھے کہ منتحہ کو ان پر بن باننا مشکل لگا منتحہ کی دنیا لٹ چکی تھی غازان بینا سننے جا چکا تھا غازان مو سے سرگوشی کی طرح نکلتا غازان کا نام دیوارت سے تکرا کر مادم ہوا چھے سار پہلے بھی یہ تکلیف منتحہ نے جھیلی تھی اس وقت اسے لگا تھا کہ تکلیف کی آخری حد ہے لیکن انتازہ نہیں تھا کہ تکلیف کی پہلی حد تھی جو کسی کے بیعتباری کی بدلت ملی تھی جو بیعتنائی کی صورت میں ملی اس تکلیف میں نفرت الزامات تھے وہ تکلیف منتحہ سلطان برداشت کر چکی تھی لیکن آج جو منتحہ سلطان کو زخم ملا تھا وہ منتحہ سلطان کی روح کو خون آلود کر گیا اپنی خالی ویران روح بھی اسے خون سے بھری لگ رہی تھی کیونکہ اس میں محبت کے بعد دی گئی تکلیف شامل تھی یہ تکلیف درد زخم ایسا تھا کہ منتحہ کے حواز بھی تباہ کر گئے اسے یہ بھی سمجھ میں نہیں آرہی تھی کہ وہ روئے چکھے چلہ یا زندگی سنات تو توڑ جائے آبان کے قریب آئے اس نے دھیرے سے اس کے سر پر ہاتھ فیرا اس کے منتحہ کی سسکیاں آہیں منتح سلطان کا گم منا رہی تھی رو تہوی چکھنا چلانا عام ہے لیکن سسکیاں اس وقت ابرتی ہے جب دل درد سے پٹنے والا ہو جائے کوئی اپنا جان نکال جائے موت کی آخری گھڑی میں جو چیز سب سے پہلے ابرتی ہے وہ ایک سسکی ہی ہوتی ہے آج منتحہ کو موت ہی تو اپنے سامنے محسوس ہو رہی تھی منتحہ کبھی دل چاہا کے سامنے کھڑی موت کا ہاتھ تھام کر زندگی سے ناتا توڑ لے غازان نہیں نہیں غازان ایسے نہیں کرنا میرے ساتھ مجھ سے ناتا مت توڑنا غازان میں مر جاؤں گی غازان میں مر ہی چکی تھی لیکن آپ آپ کی محبت نے مجھے زندہ کیا غازان نہیں نہیں غازان واپس آ جائیں بلک بلک کر روتی ہو غازان کو پکار رہی تھی چند گھنٹے پہلے سجا سورا روپ اب ایک بیوہ سا روپ دھار گیا تھا غازان میں آپ کو سچ بتاؤں گی غازان آ جائیں میں سب سچ بتا دوں گی سائٹ ٹیبل پر رکھا موبائل اٹھا کر اس نے غازان کا نمبر ڈائل کیا جو پاور آف بتا رہا تھا منتحہ کا جب ٹوٹا تھا غازان ستم ٹھا گیا تھا اس حد تک بے روکی بڑھتی تھی کہ موبائل بھی پاور آف کر گیا تھا منتحہ کے ایک میسیج کو کبھی اگنور نہ کرنے والا آج منتحہ کو حد درجے اگنور کر چکا تھا آبان آبان اپنے بابا کو کہیں آ جائے آبان اٹھو میرا بچہ دیکھو آپ کی ڈیڈی کو چھوڑ چلے گئے بلاو آبان بلاو انہیں آبان کو جنجور تھی اور جنون ہی اس کے جنجور پر آبان اگنم ڈر کر اٹھا ماں کو روتا دیکھتا دیکھ آبان بھی ٹونا سٹارٹ کر چکا تھا آبان ڈیڈی کو لے آؤ آپ کے دیدی مر جائے گی بلا لو اپنے ڈیڈی کو آبان کو باہوں میں ڈکڑے سسکیاں بھرتے کہا دیدی ڈیڈو تہاں ہیں آپ بلاو انہیں تول ترو وہ آ جائے دے آپ گندے بچوں تی رو رہی ہے منتحہ کے ہاتھ میں دبے موبائل کی طرف اشارہ کی اس نے منتحہ کو کہا آبان مجھے چھوڑ کر چلے گئے آبان آپ دیدو ایک دم دھاڑ کی آواز سے دروازہ کھلا منتحہ ایک دم اٹھی گازان مو سے گازان کا نام لکھلا لیکن پیچھے مرتیز کی زبان تالو سے لگی پیچھے گازان نہیں ہمدان موجود تھا جس کا چہرہ کافی حد تک سپار تھا آبان دادو بلا رہی جاؤ بھاگو جلدی سے آپ کی ساری چوکلیٹ وہ لے رہی ہے منتحہ کا دل کسی انہونی کے حساس سے دھڑکا میں آبان کو ہاتھ تھاما اور تیزی سے کھڑی ہوئی تم یہاں کیا لینے آئے ہو کیا اب بھی سکون نہیں ملا تمہیں ایک دم بھاری آواز میں چکھی تھی بھابی آبان کو موم بلا رہی اسے جانے دیں آگے بھڑ اس نے منتحہ کا ہاتھ سکتی سے تھاما اور آبان کا آزاد کروایا منتحہ اس نے اتنی زور سے تھاما تھا تو اسے اگدم لگا اس کے کلائی کی ہٹی ٹوٹ جائے گی آبان نہیں ادھر آو آبان منتحہ اگدم چیکھی لیکن شاید آبان بھی منتحہ کی چیک سے گھبرا گیا تھا میں نے قدم اٹھاتا اور تیزی سے باہر کے جانے بھاگا آبان منتحہ نے کلائی پر زور دے کر ہاتھ چھڑوانا چاہا لیکن ہمدان نے گویا آج ساری سختی منتحہ کی کلائی پر آزمانی تھی ایک کیسے چھوڑ دوں اتنے سال میں نے تمہیں آزاد چھوڑنے کیلئے نہیں گزارے تمہیں تمہیں ایسا مزہ چکھاؤں گا کہ ساری زندگی موت کیلئے ترپ ہوگی دان پیس کا کہتا منتحہ کہ خوش اڑا گیا چلو میرے ساتھ کلائی کو چکڑے اس نے منتحہ کا آگے کی جانے گھسیٹا منتحہ دوبارہ چیکھی تھی یک دو ہمدان نے سفید رومال اس کے موں پر رکھا اور اسے اپنی باہوں کا سارہ دیا منتحہ کا ذہن تاریخ میں ڈوپتا چلا گیا بھائی منتحہ بھابی پہلے سے کسی کے نکاح میں تھی بھائی انہوں نے جھوٹ بولا آوازی تھی کے تیز دھارارے جو گازان کا دل کٹ رہے تھے منتحہ کے ساتھ پانچ سالہ زندگی گزاری تھی اور ان پانچ سالوں میں اس نے ایک مرتبہ بھی حقیقت بتانے کی کوشش نہیں کی سمجھتاری مطانہ تر بردباری کی عالی مثال گازان صدی کی آج عجب دو راہی پر آگ کھڑا ہوا تھا گازان کے لئے ایک دھچکہ ہی تو تھا کہ اس کی بیوی اس کو اعتبار کے قابل نہ سمجھے دل چاہا کہ خود کو فنا کر دے اتنی محبت عزت اعتبار کے باوجود منتحہ نے اسے یہ سیلہ دیا تھا کہ بدلے میں اس نے گازان کے ہاتھ میں بے اعتبار ہی کو دیکھ رہا تھا اگر منتحہ چھکی چلائی نہیں تھی تو چیخہ چلائی گازان بھی نہیں تھا سیکھنا چلانا اس نے کبھی سیکھا ہی نہیں تھا سکوت کی ماننگ وہ بس ایک نکتے پر جم چکا تھا کہ منتحہ سلطان اس کی محبت کو ایک فالتو شہ سمجھ کر اپنے پاس سمالتی گئی ان پانچ سالوں میں اس نے منتحہ کو ہر طرح کا اعتبار دیا تھا گرز ہر طرح کا تو منتحہ سلطان اتنی بیعتبار کیوں بنی یہ ایک سوال تھا جو گازان کو الجھا رہا تھا اور ایسے ہزاروں سوال گازان صدیقی کی الجھن بڑھانے والے تھے یکنی گازان کا دھیان اپنے ہاتھ پر گیا جس میں اب بھی ہلکی سنسنا تھی گازان کا ہاتھ اٹھنا آج عمل کا ردی عمل تھا اس وقت دھچکہ ہی گازان کو ایسا لگا تھا کہ اس کا ہاتھ اٹھنا فطری عمل تھا لیکن اس فطری عمل کا گازان کو اس وقت شدید پشتاوا ہوا یہ سوچ اگدم ذہن میں آئی تھی کہ کم اس کم اس منطحہ پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا اس کے ہاتھ میں اگر اب تک سنسنا تھی تو نہ جانے منطحہ کے چہرے کا کیا حال ہوا ہوگا اپنی مطائن جان کو کبھی پھول کی چھڑی سے نہ چھونے والا آج موں پر گہرا نشان دے آیا تھا منطحہ آج آپ نے مجھے خود سے نظر ملانے کے قابل نہیں چھوڑا آپ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا منطحہ اپنے ہاتھ کو دکھاتا وہ ہزیانی سا بولا کیوں چھپایا سج منطحہ کیوں اپنے ہاتھ کو اس نے پوری شدت سے گلاس پر مارا یہ ایک طرح سے اس نے منطحہ کو اور اپنے آپ کو یعنی دونوں کو سزا دی تھی سائٹ ونڈو کے گلاس پر ایک کریک اگری اور گازان کے ہاتھ پر کٹ نمائی ہوا خون کا ایک بڑا سا خطرہ زمین پر گر کا جزب ہوا اپنے ہاتھ کو دیکھ کر اسے یگ گنا سکون محسوس ہوا لیکن یہ تکلیف منطحہ کو دی گئی تکلیف کے مقابلے میں بہت کم تھی اس مرتبہ شیشہ چکنا چور ہوا تھا اور کانچ کے ٹکڑے ہاتھ میں دھسے تھے اپنے ہاتھ کو دیکھتا ہوں منطحہ سلطان دبوچے ایک بازو سے منطحہ کو سنبھال اس نے شانی خدا دی آبان کو اس نے جان بوٹ کر سمرین بیگم کے کمرے کے جانی بھیجا تھا وہ جانتا تھا وہ چند منٹوں میں واپس آ جائے گا کیونکہ سمرین بیگم اس وقت گھری نین میں تھی ہوتی تھی اس کے کے کمرے میں موجود سائٹ ٹیبل پر رکھ دوبارہ نیچے کے جانی بڑھ گیا دروازے سے باہر نکلتا اور منطحہ کو مین گیٹ سے باہر لائیا سیاہ گاڑی کی پیشلی سیٹ پر اسے لٹا کر رات کا دوسرا پہر شروع ہو چکا تھا لیکن گازان صدیقی کی وقت تھم چکا تھا جب منطحہ سلطان نے ہاں کہہ کر اس کا مان توڑا تھا ہاتھ پر خون جم چکا تھا کانچ کی ننے ٹکڑے اب بھی ہاتھ میں دھس کر عذیت رکم کر رہے تھے لیکن آج گازان صدیقی کو کوئی پرواہ نہیں تھی اس کی پرواہ سکون چین سب کچھ منطحہ سلطان کے جواب نے چھوڑا دیا تھا فون اس کا بند تھا اس وقت وہ بس تنہا عذیت میں رہنا چاہتا تھا اعتبار ٹوٹا تھا کوئی عام بات نہیں تھی صبح کی روشنی نمودار ہونے لگی تھی لیکن کازان صدیقی کا کوئی پرواہ نہیں تھی زندگی نہ کر پاؤ سگریٹ فونگتے یہی آخری سوچ اس کے ذہن میں تھی گاڑی میں بیٹھتا اس سیٹ کی پوچھتے سے لگا کر آنکھیں مون گیا سورج کرنوں نے اس کی آنکھوں پر اپنا تسلط جمعیا بھیانہ خواب دیکھتا ایک دم نین سے جا کر تھا آبان یک لقت اسے ایسا لگا جیسے لمحات کا تہرا سامنے اگرا آنکھوں میں پھر شرمندگی نے گیرا لیکن اس وقت اسے آبان کی پروہ تھی ہاتھ پر دد کی تیسے اٹھی کانٹ کے ٹکڑے ہاتھ میں دھس کر ناسور کا باز بل رہے تھی لیکن گازان کو پروہ نہیں تھی اس وقت اپنی مطائن جان سے بڑھ کر اسے کچھ ضروری نہیں لگا گھڑی پر وقت دیکھا تو صبح کے گیارہ بچ رہے تھے نجانے کیوں گازان کا دل الگ انداز میں دھڑکا منتحہ کی فکر یہ اقلق ذہن میں ہاوی ہوئی مجھے گھر جانا چاہیے ہاں گھر جانا ہوگا گاڑی میں چاوی لگا کر اس نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی اور گاڑی کا رکھ گھر کے چانے موڑا وات حمدان یہ تم کیا کر رہے ہو منتحہ کو تم نے اگوا کر لیا لیکن کیوں فون پر لائبہ زور سے چھکھی شاٹ آپ آہستہ بولو حمدان یہ تم نے کیا کر دیا میں نے یہ حقیقت تمہیں اس لئے نہیں بتائی تھی کہ تم منتحہ کی زندگی سے کھیلو اسے واپس چھوڑ آؤ ورنہ میں گازان کو سب سچ بتا دوں گی لائبہ کی دھمکی پر حمدان کا کہکہ گنجا تمہیں لگتا ہے تم گازان بھائی کو بتاؤ گی اور گازان بھائی تمہارے رقین کرے گے نہ ممکن لائبہ بھائی اس وقت کسی کی بھی نہیں سننے والے کیونکہ اس وقت وہ اپنی سوک بیوی کا سوک منا رہے ہیں اس وقت وہ کسی کو بھی نہیں ملیں گے اور اگر مل بھی جائیں تو کبھی تمہاری بات کا اعتبار نہیں کریں گے حمدان کے جواب پر لائبہ کسانس ہلک میں اٹکا اب کیا ہوا خامور کی ہو گئی کہیں میرے خلاف کوئی پلین تو نہیں بنا رہی مجھے کوئی شوق نہیں کہ میں تمہارے خلاف پلین بنا کر اپنے لئے نقصان دا شئے خریدو گد یہ ہوئی نا بات خرد میں ایڈرس سینڈ کر رہا ہوں وہاں دو پہے تک پہنچ جانا اور ہاں دوبارہ کوئی چالا کی مت کرنا ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی لائبہ کو وان کرتا وہ کال کٹ کر گیا لائبہ سن سی کھڑی گہری سوچ میں ڈوبی تھی شانی اس کا دھیان رکھنا شام تک واپس آؤں گا ابھی میرا گھر جانا بہت ضروری ہے کیفے سے ناشتہ کر کہ وہ واپس اسی جگہ آیا جہاں منتحہ کو اس نے قید کر رکھے تھا یار تو ایک بات بتا تنہے لائبہ کو اس پلان میں شامل کیوں کیا اگر اس نے کام بگاڑ دیا تو کیا کرے گا گازان بھائی کو بھنگ بھی لگ گئی کہ تُو نے منتحہ بھابی کو اگوا کیا ہے تو تجھے اور مجھے جان سے مار دیں گے شانی کلجہ تفکر سے بھرپور تھا شانی تو ساری عمر ڈرپوک ہی رہنا حمدان کے ماتھے کی تیوری چڑی تھی لائبہ اتنی پاگل نہیں ہے کیوں میرے خلاف جائے گی پھر اس کا زندہ رہنا کیسے ممکن تھا خمدان تو پاگل ہے شانی صدمے سے چور لہجے میں بولا خمدان نے ایک تنظیہ نظر شانی پر ڈالی پاگل نہیں کمی نہ ہو بہت بڑا کمی شاید تو بھول گیا ہے دیکھ خمدان بھابی کو چھوڑ دے دیکھ کازان دل کرتا ہے اسے بھی ویسے ہی تباہ و برباد کر دوں ہمدان کی لہجے میں ایک آگ سی چلن تھی جس کی تپش شانی کو وحصے محسوس ہوئی چل میں نکلتا ہوں اور ہاں تیرے پر اعتبار کیا ہے اگر تو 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 دوں گا اس کے کندے پر دباؤ ڈالی کی وجہ سے سمرین بیگم منتح اور گازان کے جھگڑے کو نہیں جان پائی تھی لیکن منتح کا جانے کا ان کو اسی وقت پتا چل گیا تھا جب آبان دوتے ہوئے ان کے پاس آیا تھا اس کے کمرے میں تلاشی لینے کے بعد ان کے ہاتھ جو پیپر لگا اس پیپر نے سمرین بیگم کے ہوش ہی بیٹھی تھی آبان کو روتا دیکھ کر ہو ٹھٹکا آبان کیا ہوا چاچو کی جان کیوں رو رہے ہو سمرین بیگم بھی ہمدان کی آواز پر چونکی ہمدان کہاں چل گئے تھے لیکن آپ نے ایک بھی ریسیو نہیں کی اور آپ کو ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ آپ کی مام کتنی پریشان رہی کہاں تھے آپ بولے سمرین بیگم سکتی سے گویا ہوئی ماما آبان کو کیا ہوا یہ رو کیوں رہا ہے ہمدان نے جوابا سوال کیا میں آپ سے کچھ پوچھ رہی ہوں آپ مجھ سے سوال کر رہے مام میں دوستوں کے ساتھ تھا آبان کو گود چھوڑ کر مگر کیوں مام بھائی کہاں ہیں سب ٹھیک ہے مام ہمدان کا ناٹا شروع ہو چکا تھا کچھ ٹھیک نہیں ہے ہمدان گازان کا کچھ پتہ نہیں چل رہا رات سے صبح ہو گئی ہے نہ جانے وہ کہاں ہوگا منتحہ بھی چاہ چکی ہے سمرین بیگم روحاسی ہوئی بھائی کہاں ہیں کازان کی گئر حاضری کا سن کر ہمدان بھی تفکر میں ڈوبا انہ جانے کہاں چلا گیا ہے آبان کو دیکھو کیسے بخار میں جل رہا ہے خدارہ کچھ کرو میرے بیٹے کو لے آؤ ہمدان سمرین بیگم روتے وے چیخی تھی آبان بابا چاہیے حمدان نے آبان کی جانب دیکھا اس نے بے سافتہ سر از بات ملایا میں اپنے بیٹے کے لئے ابھی بابا کو ڈھون کر لاتا ہوں آبان کو گندے سے لگا کر حمدان نے اس کی پیٹ سل آئی موم بابی کس کے ساتھ گئی ہے چاہچو آپ تشات آبان کے جواب پر حمدان نے بے سافتہ سر پٹایا سمرین بیگم شاید سن نہیں پائی تھی آبان پاپا آنے والے ہے آپ آؤ میرے ساتھ آبان کو اپنے بازوں میں جکڑے وہ ابھی اوپر کے جانب بڑھ رہا تھا کہ آبان ایک دم جکڑا دیدو روتا ہو حمدان کی گود میں مشلا آبان کی حالت دیکھ کر گازان کا دل گویا کسی نے اٹھی میں جکڑا تیزی سے آگے آ کر اس نے حمدان کی گود سے آبان کو لیا اور اپنے بازوں میں جکڑا آبان نے بھی اپنی نرم گرم بازوں گازان کے گرد حائل کیے اور سسکیا بھرتے دیدی کو پکارا تھا گازان کے جلدے دل پر ہلکی سے جھڑی لگی گازان اگدم چونکا سمرین بیگم بھی حق بک گازان کی اجڑی حالت دیکھ رہی تھی اس کا خون سے جمع ہاتھ شرٹ پر خون کے داگ بکھرے بال بکھری الجی ڈاڑی اس کی تباہی کو چیک چیک کر آبان کو سنبھال لو پھر بات کرتے ہیں سپارٹ انداز میں کہ اوپر کے جانے بڑھا زندگی میں پہلی بار اس نے سمرین بیگم کا حکم ٹالا تھا گازان منتحہ جا چکی ہے سمرین بیگم کے الفاظ نے گویا گازان صدیقی کی وجود پر ایک اور دھماکہ کیا اس کی گازان اسے ہلکا سا جوڑا تھا تیزی سے وہ سے لیے باہر کے جانے بڑھا رکے بھائی میں بھی آتا ہمدان کے الفاظ سن کر اسے ہاتھ کے اشارے سے روکا موم آپ آئیں سمرین بیگم کو اشارہ کی وہ باہر کی جانے بڑھا سمرین بیگم روپٹہ ہلکا سا دروست کرتی باہر کی جانب بڑھ گئی پیچھے موجود حمدان گہری سوچ میں گرک ہوا آبان میں آخری مرتبہ اسے ہی جاتے دیکھا تھا اور وہی منظر اس کے ذہن میں نقش ہو چکا تھا اور یہی نقش حمدان کے لئے نقصان کا باز بن رہا تھا گازان میری بات سنو مجھے بتاؤ تم دونوں کی درمیان کیا ہوا ہے خدا رہ بتا دو مجھے ہسپٹل میں بھی سمرین بیگم اسے سوال کرتی لے لیکن وہ سپاٹ سا بس آبان کے بالوں بھی ہاتھ فیرت رہا اپنی ہاتھ پر بینڈج بھی اس نے زبردستی کروائی تھی آبان کو کچھ سوچ کر وہ بیگ کے جانی بڑھی اور اس میں سے ایک پیپر گازان کے جانی بڑھایا گازان نے سپاٹ انداز ہوں پچھا تھاما بظاہر یہ اور سکون گازان سدھی کی اندر سے دہل رہا تھا منتح سلطان میں کوئی غیرہ فیصلہ نہ کر دیا ہو جیسے جیسے ذرا سا داغ برداش نہیں کر سکتے ہاں میں حاشر علی حمدان کی نکاح میں اس سے محبت کرتی تھی لیکن مجھے چھوڑ کر چلا گیا آپ نے تھپڑ مار کر ثابت کر دیا کہ آپ بھی انہی مردوں میں سی ہیں جو عورت کو پاؤ کی دھول سمجھتے ہیں مجھے گازان کو یہ لیٹر جھوٹ بھی لگ رہا تھا اسے اب بھی لگ رہا تھا کہ منطح ایسا نہیں کر سکتی لیکن اس پیپر پر لکھے الفاظ چیخ چیخ کر سچائی بیان کر رہے تھے گازان منطح پہلے کسی کے نکاح جانتی تھی سمرین بیگم کے انکشاف نے گازان نہیں ہے وہ بیگنا ہے اسے ہم نے قسم میں باندھا تھا وہ بتانا چاہتی تھی لیکن ہم نے اسے روک دیا کیونکہ جو تم نے آج کیا ہے اگر منطح تمہیں بتاتی تو نجانے تم اس کے ساتھ کیا کرتے تمہاری شدت پسندی سے میں اچھی طرح واقع تھی تم نے جیسے سب ختم ہوا تھا یعنی اس کی ماں اسے کم زرف گھٹیا سمجھتی رہی گازان منطح بے قصور ہے اسے ماف کر دو اسے واپس لے آؤ نہ جانے وہ کہاں چلی گئی ہے حمدان کو اس وقت ساری گیم الٹیم ہوتی محسوس ہو رہی تھی یعنی سمرین بیگم پہلے سے ہی اس حقیقت کو جانتی تھی موم آپ نے بھائی سے حقیقت چھپائی چلے بھا بھی تو گئر تھی آپ تو موم ہیں آپ نے بھی اتنے سال حقیقت پر پردہ ڈالے رکھا حمدان نے جلتی پر تیل کا کام کیا مجھے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی آبان کو کاؤچ پر سے اٹھا کر وہ تیزی سے اوپر کی جانتی بڑھ گیا حمدان بھی ایک نظر سمرین پیغم کے جانتی باہر کے جانتی بڑھا دے ہوشی کی حالت میں موجود منتحہ کو ہوش دلوانا چاہ رہی تھی لیکن حمدان نے اسے ڈول سے اتنی گہری دی تھی کہ اس کا ہوش میں آنا ناممکن تھا وہ کچھ کر منتحہ کو یہاں سے نکالنا چاہتی تھی حمدان کے آنے سے پہلے پہلے اسے منتحہ کو یہاں سے لے کر نکلنا تھا شانی کو باتوں میں لگا کر ہی اندر آئی تھی کسی نے اس کے کندے پر ہاتھ رکھ رکھ اس کا رکھ موڑا حمدان تم مجھے پتا تھا کہ تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آوگی باز کو چکر کر اس نے کہر آلو آنکھوں سے لائبہ کو دیکھا حمدان تو تم مجھے غلط مت سمجھنا دیکھو اسے چھوڑ دو میں نے وہ حقیقت تمہیں اس لیے نہیں بتائی تھی کہ تم بھی حمدان کے دماغ ترتیب دیا تھا اس وقت بتا کر آج وہ منطحہ کو بچانا چاہ رہی تھی مرنا چاہتی ہو حمدان نے عبرو اچکا کر کمر کے گرد گن رکھی لائبہ کا سانس حلق میں اٹکا دیکھو دیکھو حمدان میں تمہارا بھلا چاہ رہی ہوں میرا بھلا کرنے کی تمہیں کیا ضرورت ہے میں اپنی لئے اکیلا کافی ہوں اگر اپنی جان پیاری ہے تو نکلو یہاں سے ورنہ ایسی جگہ گھاڑوں گا کہ تمہارا نام نشان بھی نہیں ملے گا اس کی دھمکی لائبہ کے خوش اڑھا گئی بتاؤ کیا چاہتی ہو جینا یا پھر بات ادھوری چھوڑ کر اس نے اوپر کی جان بشارہ کیا لائبہ کسر نفی میں ہلا چلو نکلو یہاں سے اور ہاں سیدھا اپنے آفیس جانا میرے آدمیوں کی نظر تم پر ہی ہے بازوں سے اسے باہر کی جان دھکیر کر اس نے منتح کہ کمرے دروا سے لائبہ کو لے کر باہر کی جان بڑا چلو شاباش نکلو جل دی ہاں سے گاڑی میں اسے بٹھا کر بچوں کی طرح پچکارتا اسے گاڑی وہاں سے لے جانے کا شرار دیا لائبہ سہیمی سی نظر اس پر ڈال کر وہاں سے گاڑی لے نکلتی چلی گئی تم بھی اپنے باپ جیسے کم ظرف نکلے یہ الفاظ تقریبا سو بار تو گازان صدقی کے دل پر وار کر چکے تھے آبان کی پیٹ تھپکتا وہ بس اس نکتے پر رکھا پانچ سال وفا محبت عزت اعتبار دے کر آج وہ کم ظرف انسان ثابت ہو گیا تھا یعنی وہ محبت دے کر محبت کی توہین کرتا رہا تھا خالی کمرہ اس وقت اسے کارٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا سائیڈ پر پڑا منتحہ کا موبائل اس کا مون چڑھا رہا تھا یعنی وہ جاتے جاتے کوئی ایک چیز بھی اپنے ساتھ نہیں لے گئی یعنی وہ شاید وہ کبھی دل سے بول ہی نہیں پاتا اس کی اپنی ماں ہی جب اسے اتنا غلط سمجھتی رہی تو باکی اسے کیا امید رکھتا سائیڈ پر رکھا اس کا موبائل رنگ ہوا سکرین پر لائیوہ خان کا نام دیکھ کر اس کے ماتے پر بل نمائے ہوئے فون کو ایک نظر دیکھ کر وہ سگریٹ لائٹ لی بالکرنی کی جانی بڑھا تاریخ میں ڈوبہ ذہن ہوش میں واپس آ رہا تھا اسے ایک خالی میٹرز پر ڈٹھا گیا تھا اکنی سر پر ہاتھ رکھ کر اٹھی لیکن گھومتے دماغ نے قدموں کو بڑھنے نہیں دیا ارے بھابی جی کہاں چلی میں تو یہاں ہوں ہمدان کی آواز اور اس کے لمز نے منتحہ کو چھکنے پر مجبور کیا اس نے ہمدان سے بازو چھڑوانا چاہا لیکن اس نے سکتی سے بازو کو جھکڑا تھا کلائی میں اب تک درد کی ٹیسے اٹھ رہی تھی چھوڑو گازان بچائیں دور سے کراتی وہ مزید تکھی گازان کا کہہ پیزا میں گنجا بھابی جی بھائی کو بھول جائیں اب آپ اس سے کبھی نہیں مل پائے کیونکہ بہت جل آپ اس دنیا سے جانے والی ہیں گھر آلوت لہجے میں کہہ اس نے منتحہ کے بازو کو جھٹکہ دیا بہت منتحہ ایسے لگا تھا کہ جسے جڑ سے اکھڑ جائیں گے ہمدان مجھے چھوڑ دو میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے خدا کا واسطہ ہے دیکھو تمہیں آبان کا واسطہ اپنی طبیعت کا اسے شدت سے حساس ہوا تھا کسی بھی طرح اپنے آپ کو ہمدان سے اسے پہلے مزید کو کچھ بولتا منتحہ کے الفاظ نے حمدان کے جہرے کو ضبط سے لال کیا حمدان مر جاؤ تم خدا کرے تمہیں حرام موت نصیب ہو مر جاؤ منتحہ کے ضبط کا پہمانہ چھلکا تھا اور آج پھر درد کی عطا گہرائیوں میں بددواں دے چکی تھی مجھے تو حرام موت نصیب ہو جائے گی لیکن تمہیں میں حرام کر کے حلال موت دوں گا منتحہ کے بالوں کو سختی سے جھٹک کر اس نے زہر اگلا چھوڑو گال پر لڑکتے آنسو بے بسی کو ظاہر کر رہے تھے چھوڑ دو اپنا چہرہ منتحہ کے قریب لائے اس نے پرار سرار انداز میں کہا منتحہ یکدم سہمی نہیں نہیں ہمدان خدا رہا نہیں منتحہ کیا ہوں فریادوں پر اس نے ایک بھیانک کہکہ لگایا تھا اس سے پہلو مزید حد پار کرتا موبائل کی رنگ منتحہ کے لئے غانیمت ثابت ہوئی ایک ہاتھ منتحہ کو کابو کیا اس نے دوسری ہاتھ موبائل پاکٹ سے نکالا سکرین پر موم کالنگ دیکھ کر منتحہ کی آنکھ صدق شکر کی مانم کھلی اس نے حمدان کی ہاتھ سے موبائل پٹنا چاہا لیکن حمدان اس کی چالا کی سمجھ چکا تھا چالا کی کرتی ہو اس کے غلطان کے گر بازو ڈال کر ہاتھ اس کے مو پر رکھ کر اس نے منتحہ کی آواز گھلا گھوٹا اور فون کان سے لگایا موم کیا ہوا بھائی ٹھیک ہے آبان کا بخاہ کم ہوا ایک تیجی نظر منتحہ پر ڈال کر اس نے سوالات کی پوچھار کی دوسری جانے سے نجانے کیا کہا گیا تھا کہ ہمدان یغنب بخلا مام ابھی نہیں میں آتا ہوں پھر کال کیجئے گا بس میں دس منتحہ پاؤ مارے لیکن ہمدان کی گرفت سے خود کو آزاد نہیں کر پائی فون پاکٹ میں رکھ اس نے منتحہ کو سامنے کیا تمہاری ساس تو تمہاری بڑی ہمدرد ہے لیکن میں بہت ہمدان کی دھمکی نے منتحہ کا روہ روہ کھڑا کیا تھا ہمدان ہمدان خدا کے لیے رحم کرو ہمدان وہ تیزی سے دروازے کی جانی بڑی لیکن ہمدان وہاں سے اپنی صفحہ کے سمیت جا چکا تھا میں کیا کرو کسی سچائی بتاؤ کوئی میرا یقین نہیں کریں بابا میں ایک بے گناہ کو قاتل سمجھتی رہی سر ہاتھوں میں گرائے وہ پشتاوی کی زدنے تھی ہمدان کی کول بن ہونے کے بعد اس نے میسیج ریسیو کیا تھا جس پر اس کے گھر سے قریبی ایک فالتو مکان کا ہی تھا جہاں اس نے منتحہ کو رکھا تھا ناجانے لائبہ کے من میں کیا سمائے کہ فورا کارن بیٹ کا اس جانب بڑی کسی بھی طرح منتحہ سلطان کو وہاں سے نکالنا چاہ دی تھی وہاں جا کر جو حقیقت اس کو پتا چلی تھی لائبہ کے پاؤں سے زمین کھسکا گئی ایک بے گناہ کو سمجھتے اس نے سال گزار دیئے تھے اور اصل کاتل وہی تھا جسے وہ اپنا ہم درد سمجھ رہی تھی لائبہ کے دماغ میں یقی جھماک ہوا اس نے فورا سے پہلے حمدان کی ویڈیو ریکارڈ کی اور دس سیکنڈ کی ویڈیو ریکارڈ کر کے وہ تیزی سے وہاں سے نکلی یا اللہ میں کیا کرو کس سے مدد مانگو وہ ضروری شخص تو منطح کی زندگی برباد کر دے گا اس نے کافی مرتبہ کازان کا نمبر ٹرائے کیا تھا لیکن نجانے اس شخص نے بھی قسم کھالی تھی فون کو پٹک کر وہ تھکی ہاری سی چیئر پر بیٹھی تھی ایک سوچ نے اسے منع کیا تھا مام ٹھیک ہے مان لیا کہ اس میں بھابی کا قصور نہیں ہے لیکن وہ بینہ بتائے بھائی کو چھوڑ کر چلی گئی کیا انہیں ایک بھائی بھائی یا آبان کا خیال نہیں آیا اور مام ہو سکتا ہے بھائی نے اپنی گھر والوں کو کچھ نہ بتایا ہو اگر آپ ست چکر تھا کہ سمرین بھیک نے بر وقت اسے آگا کر دیا گازان ایسا کمرے میں بن ہوا تھا کہ اب تک باہر نہیں آیا تھا سمرین بھیک نے بھائی اس کے کمرے کا درمازہ کھٹ کھٹ آیا لیکن سب بے سود منتحہ کا دیا گیا زخم اس کے دل کو تباہ اور برباد کر چکا تھا مام ایک دو دن رک جائیں دیکھے اگر منتحہ بھائی ادھر جا کر کسی کو بتاتی تو اب تک ان کے گھر سے فون آ چکا ہوتا شاید وہ چند دن بھائی کی نظروں سے اجھل رہنا چاہتی ہے اور اپنے گھر والوں بھائی ہمدان کی بات کی میں ہے ایسے بات بگر سکتی ہے آپ پھل اس موقع کی نظاکت کو سمجھے چلے آپ ریسٹ کریں میں بھائی کو دیکھ کر آتا ہوں بوہ بوہ آپ موم کی میڈیسن لائیں بوہ کو اشارہ دے کر اس نے میڈیسن مگوائی تھی میڈیسن سمرین بیگم کو دیکھ کمرے میں چھوڑ کر گازان کی کمرے کے جانب آیا گہرا سانس لے اس نے خود کو کمپوز کیا اور کمرے میں داخل ہوا آبان بیٹ پر گہری نیر میں گرگ تھا گازان اسے کہی بھی نظر نہیں آیا بھائی خاموش کمرے میں ہمدان کی آواز گنجی وہ سیدھا بالکونی کے جانب آیا توقع کے مطابق گازان وہی موجود تھا چھوٹے سے ٹیبل پر موجود ایش ٹرے سگریٹ کے ٹکڑوں سے بھری پڑی تھی ہمدان کو بے سافتہ ان کی حالت پر رہے آیا اس نے یہ کبھی نہیں چاہا تھا کہ گازان سدھی کی اس حد تک عذیت نے گھر جائے بھائی تیز اسے بالکون کی جانب جا کر اس نے اس کے قریب کھڑا ہوا اور اس کے ہاتھ سے سگریٹ کھینچی بھائی بس کر دے اپنی حالت دیکھے کیا ہو گیا ہے کوئی اپنے آپ پر اسے بھی ظلم کرتا ہے ہمدان تم یہاں کیا کر رہے ہو جاؤ یہاں سے غازان کی آواز کی سرد مہری نے حمدان کو ایک پل کے لئے خاموش کر وایا نہیں بھائی میں آپ کو اس حالت میں نہیں دیکھ سکتا بھابی تو کم زف تھی لیکن آپ تو نہیں ہیں میں نے آپ پہلے بھی کہا تھا کہ عورت اچھی نہیں ہے لیکن آپ پر اس میری محبت ہے حمدان ستھی کی ابھی تک میں نے ان کے لئے یہ گھٹیا الفاظ استعمال نہیں کی تو تم کون ہوتے ہو منتحہ غازان کو ایسے الفاظ سے پکارنے والے دفعہ ہو جاؤ میری نظروں کے سانلے سے آئندہ اگر کوئی بکواس کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا یہ مجھے گازان صدیقی سے ملنا ہے لائبہ کی آواز پر سامنے موجود منیجر نے سر اٹھا کر حیرت سے لائبہ کی جانی دیکھا آفیس میں پہلی بار کوئی اجنبی خاتون گازان صدیقی سے ملنے آئی تھی سر آج آفیس نہیں آئے اور شاید چند دن تک وہ ان سے بات کروا دیں لائبہ کی التجا سے مقابل شخص چونکا کیا آپ نے سر سے میٹنگ کیلئے ٹائم لیا تھا نہیں مجھے بس چند منٹ بات کرنی ہے پلیس ان کو کہیں وہ میری بات سن لیں اردگر دیکھتی مسلسل التجا کر رہی تھی دیکھیں میں آپ کو میں کیسے سمجھاؤ سر آج کل کچھ ذاتی مصروفیت کی وجہ سے آفس نہیں آرہ ہے اور اکلے چند دن بھی نہیں آئیں گے اف میں کیا کروں لائیوہ بیپسی کی وجہ سے جنرلائی تھی اچھا ایسا کریں ان کو کہے ایک سپیشل کلائے ان سے ملنا چاہتا ہے میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گی میم پلیز میں نے کبھی اپنے کام سے گداری نہیں کی پلیز آپ مجھے فورس مت کریں آپ میری بات نہیں سمجھ رہے مجھے ان سے ملنا ہے تو ملنا ہے ٹیبل پر ہاتھ مار کر اس نے سختی سے کہا منجر کی آنکھوں میں بھی غصے کی لہر واضح ہوئی گارڈ کو اشارہ دیکھ کر اس نے لہبہ کو آفیس سے باہر نکالنے کا حکم دیا دیکھیں پلیز آپ کے سر کی زندگی خطرے میں انہیں کہیں ایک بار مجھ سے بات کر لیں میں نجر نے مشکوک انداز سے اس کے جانب دیکھا فون اٹھا کر غازان صدیقی کا نمبر ملائیا قریباً چار بیڑ کے بعد فون کال ریسیو کی گئی غازان مجھ سے بات کرو پلیز غازان میری بات سنو فون جھپٹ کر اس نے کان سے لگایا تم لہبہ کی آواز پر وہ جھٹ سے پہچان گیا تمہاری حمد کیسی مجھے فون کرنے کی اور میرے آفیس میں تم کیا کر لیکن دوسری جانب سے نمبر سویچ آف شو ہو رہا تھا میم سر نے کال کٹ کر دی ہے منیجر کی تنزیہ آواز پر اس نے مقابل شخص کو دیکھا لہبہ کی آنکھ سے آنسو بہیں اور ہی تک شدید احساس ہو بہار کی جانب بڑی ہر طرف سے اسے آیت ناکامی مر رہی تھی ہر جانب سے نقصان ہی نقصان اس کے زمرے میں آ رہا تھا کوئی ایک رابی اسے سجائی نہیں دے رہی تھی کیا چیز ہو تم کیوں اتنی محبت ہے بھائی کو تم اسے تمہاری وجہ سے آج انہوں نے مجھے بیجزت کیا منتھا کو بالوں سے جکڑے اس نے زمین سے اٹھایا وہ جو سکڑی سیمتی بیٹھی تھی ہمدان کی جنگ اور اس کی گرفت سے چیخی تھی کیوں ہو تم اتنی بری کیوں تم میرے بھائی کے دل میں بسی ہو ایک زور میں پہنچاؤں جانتی ہو اگر بات صرف ایک تھپڑ کی ہوتی میں تمہیں کب سے ماف کر دیتا لیکن تم نے میرے بھائی کو مجھ سے چھینہ میرے بھائی کی محبت میں شراکت دار بن گئی پھر میں تمہیں کیسے بخش دوں بلو منتھا کے چہرے کے قریب اپنا چہرال ائز منتھا کا دل جہاں موت ہی آ جائے کم اس حذیت سے تو نچار مل جائے اب تمہاری آواز نہ نکلے ورنہ میں تمہارے بیٹے کو ٹان سے مار دوں گا اس وقت ہمدان صدیقی وحشی انسان لگ رہا تھا جو سب کچھ برباد کرنے کے در پر تھا میری اخلا وہ ہوش وقرت سے بیگانہ ہوتی چلی گئی منتھا لائبہ کی فون کال کے بعد گازان کو اگر کسی کا خیال آیا تھا وہ صرف منتھا سلطان تھی ابھی اس نے آنکھیں بھوم دی تھی کہ منتھا سلطان کی درد میں روپی آواز نہ جانے کیوں سماعت اسے آن ٹکرائے دل کو آج اللہ کی بیچائن لگی یک دم گازان کو ایسا لگا جیسے منتھا نے گازان کو پکارا ہے بالکنے سے نکل کر وہ آبان کی جانب آیا جو اب بھی نین میں منتھا کو پکار رہا تھا دل کی حالت اس حد تک بیچائن ہو گئی تھی کہ گازان کے دل چاہا کہ منتھا سلطان آبان کے سر پر ہاتھ فیرے اس نے آبان کو گود میں اٹھایا موم آپ کو میں کمزف لگتا ہوں میں کمزف ہی سہی میں نے منتھا کو تکلیف دی ہے اب میں منتھا کی تکلیف کا مدعویٰ کروں گا کچھ بھی ہو جائے میں انہیں اپنے آپ سے الگ نہیں کر سکتا بے شک مجھے زبردستی ہی نہیں انہیں اپنے ساتھ رکھنا پڑے میں رکھوں گا حید بھرے انداز میں اپنا موبائل اٹھائے آبان کے گود میں تھامیں باہر کے جانب بڑھ گیا منتھا کو بیغمش ہوتا دیکھ کر حمدان تیزے سے نیچے جھکا اے ہوش میں آؤ اس کا گال زور زور سے تھپ تھپ آتا حمدان جنونی ہوا اتنی آسانی سے میں تمہیں اس دنیا سے نہیں جانے دوں گا اٹھو آنکھیں کھلو اس نے چاروں طرف کمرے میں نظر توڑا کر پانی تلاش نہ چاہا کورنر پر ایک بوسیدہ سی بوتل میں پانی موجود تھا حمدان فورا وہ بوتل منتحہ کے پاس لائے اور اس میں موجود پانی کو منتحہ کے مو پر انڈیلا اٹھو جلدی اٹھو تمہیں میں مرنے نہیں دینا چاہتا ابھی نہیں مرنے دوں گا عذیت کی نجانے آج شاید آخری حد ممکن تھی جو حمدان منتحہ کو پہنچا رہا تھا منتحہ خانستی بھی اٹھی تھی منتحہ سے دور دھکیلا حمدان اس حملے کے لئے تیار نہیں تھا اور وہ لڑکتا ہوا دور گرا غازان منتحہ کے مو سے درد بے سافت تھا غازان کا نام نکلا اور آنکھوں میں گویا چمک آئی لیکن یہ چننلو کا کام تھا سامنے غازان نہیں بلکہ اس کا گنہگار اس کا ستمگر حاشر حمدان ہی تھا منتحہ کے آنکھوں کی جوت اگدم بجی یعنی غازان سدھی کی اتنا پتھر دل ثابت ہوا تھا کہ اس کو بچانے بھی نہیں آیا میں جانتا تھا کہ تو بے گررد ہے لیکن اتنا بے گررد ہوگا اس کا اندازہ نہیں تھا منتحہ پر ایک نظر ڈال کر وہ حمدان پر ٹوٹ پڑا اس کی لاتو گھونسوں سے مات جنونی ہو رہا تھا اپنی ماں جائسی بہابی کے ساتھ یہ گھٹیا حرکت کرنے کی تیری جررت کیسی ہوئی حمدان اس حملے کے لئے قطعی تیار نہیں تھا کچھ حاشر کے جنونی پر نے حمدان کو سمجھلنے جس کی آس امید نگایا بیٹھی وہ نہ جانے کہاں تھا حمدان کو زد وقوب کا نشانہ بنا کر وہ منتحہ کے جانب بڑھا منتحہ یقلب کسی خیال سے چونکے اور جھڑکے سے اٹھ کر پیچھے کے جانب خس کی حاشر اس کی جانب بڑھا اس سے پہلے منتحہ کو چھوپ آتا مجھے دیکھو مجھے ماف کر دو مجھے گازان کے پاس جانے دو منتحہ ہاتھ چھوڑے سیمی سی بولی منتحہ کی حالت حاشر کا دل تباہ و برباد کر گئی چار سال بعد منتحہ کو آج جا کر دیکھنا نصیب ہو ہی گئے چکا تھا حاشر نے یہ کبھی نہیں سوچ اس کی جھولی میں نہیں ڈالا تھا مجھے جانے دو ادھر دیکھتی ہو راہی فرار تلاش کر رہی تھی حاشر نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور مجھ سے سرگوشیانہ انداز منتحہ کو کہا منتحہ کا نام جلتے دل کو تھندک دے گیا نہیں مجھے جانے دو ہاتھ نہیں لگانا دیکھو میں کوئی گلتی نہیں کی میں نے تمہاری زندگی خراب نہیں کی نہ جانے کون سے پشتاؤں میں گری منتحہ اس سے فریاد کر رہی تھی منتحہ میں کچھ نہیں کہوں گا دیکھو ادھر آؤ میں کچھ نہیں کہہ رہا نہیں جاؤ یہاں سے نہیں جاؤ یہاں منتحہ حاشر کے پیچھے سے لائبہ کی آواز ہوگی لائبہ آپ منتحہ کو سمال لیں حاشر نے فورا رکھ موڑا مزید منتحہ کو دیکھنا اس نے اپنی نظروں پر حرام کیا تھا جو چیز اس کی دسترس میں نہیں تھی اس کو دیکھنا بھی اس کے لئے ممنوع تھا لائبہ تو تم مجھے یہاں سے لائبہ مجھے گازان کے پاس سر پر ہاتھ رکھ کر لڑکھڑاتے وجود کے سنگ بولی لائبہ فورا آگے بڑھ کر اسے تھان چکی تھی لائبہ میرا بچہ پیٹ پر ہاتھ رکھ اس نے آخری الفاظ یہی کہے تھے لائبہ ایک دم چونکی یعنی منتحہ پریگننٹ تھی لائبہ سکتا حمدان کے مو پر تنزیہ مسکرات نمودہ بھی جو کرنا ہے کر لو میں اپنا کام کر چکا ہوں جاؤ لے جاؤ اس عورت کو اب میرا بھائی اسے مر کر بھی نہیں اپنائے گا آستین سے کھون آلود ہونٹ ساف کرتے وہ حاشر کو تیج دلا گیا ایک جھڑکے میں اس نے حمدان کو دور ڈھکلا تو دور لگتا ہی نہیں ہے کہ گازان جیسے منفرد شک کا بھائی ہے ایک اگر فریشتہ ہے تو دوسرا شیطان ہے حاشر منتحہ کی حالت خراب ہو رہی ہے اسے ہسپیٹل لے جانا ہوگا لائبہ اگر چکھی حاشر تیزی سے اس کی جانی بڑھا جو نیم گنودگی میں تھی لابو سے نکلتا گازان کا نام ہاشر کی آنکھیں نم آلود کر گیا تیزی سے ستھامے اور بہار کی جانی بڑھا لائبہ بھی قدم اس کے بروبرو تھی آگر جان حویلی میں داخل ہوتی انچہ آواز میں چل آیا یہاں سب لوگ پہلے ہی بیٹی نہیں دی تھی کہ آپ اس کے لئے ایسے بے دردی کرے ایسی بے قدری کرے اس کی آگا جان اس وقت ان سوالوں کو وقت نہیں ہے اگر میں چاہوں تو بہت سے سوالات کر سکتا ہوں آپ نے مجھ سے اتنی بڑی حقیقت چھپائی کہ یہ گوارت تھا کیا آپ اس حقیقت کو چھپاتے گازان تندہ ہی سے بولا ہم نے کوئی حقیقت نہیں چھپائی بلکہ ہم نے آپ کی مام کو سب بتا دیا تھا حقیقت چھپانے والی اگر کوئی ہے تو آپ کی مام ہے گازان سدھی کی اس کے نام پر زور دے کر آگا جان نے کوئی باور کروایا نہیں آگا جان منطحہ کو سچائے چھپانے والوں میں اگر سمرین خاتون چامل تھی تا آگا جان کسوروار ہم بھی ہیں زوبیا ویگم کی آواز نے کوئی سب کو سانپ سنگھایا آگا جان نے حیرت سے زوبیا ویگم کی جانب دیکھا آنٹی یہ وقت سوال اور جواب کا نہیں ہے خدارہ اگر منطحہ کا کچھ پتہ ہے تو پلیس مجھے بتا دے آبان کی حالت دیکھیں ماریہ تیزی سے آنکھ آئی اور آبان کو گازان کی گود سے لیا اس بارے میں اگر ہمیں پتہ ہوتا تو گازان سدھی کی ہم کبھی آپ سے سوال نہیں کرتے آگا جان میری لتجہ ہے آپ سے یہ وقت بحث کا نہیں ہے اس وقت منطحہ کا ڈھوڑنا اہم ہے ماریہ آپ پلیس آبان کو سمح لیجئے گا میں بہت جگ اس کی دیدی کو ڈھون کر لاؤں گا آگر جان منطحہ کی اگر کوئی بھی خبر آئے تو مجھے اطلاع دیجئے گا ماریہ منطحہ کیا وہ باہر کا علم ہی نہیں ہو سکا شدہ تگیریہ سے گیا ہوا گازان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا جو منطحہ کو کہاں تلاش کرے ہر طرف سے گیا مسئیبت میں گر چکا تھا دل پر الگ بوجھ سم حسوس ہو رہا تھا گازان اس کا لیٹر بھی مجھے روم سے ملا مجھے علم بھی نہیں فمدان کو کہے کہ گار سے پتا کریں میں تک منطحہ کو اپنے ذرائع سے تلاش کرتا ہوں کال کٹ کیس نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی آج کازان ستزیگی کو احساس ہو رہا تھا کہ زندگی اجڑڑنا کیا ہوتا ہے اس کی متائیں جہاں اس کی روح آج اس سے دور تھی تکلیف دوا تو یہ تھی کہ اسے یہ بھی علم نہیں تھا کہ وہ کہاں جا سکتی ہے سرک گوش لیے وہ آج بھری دنیا میں خود کو اکیلا تصور کر رہا تھا سالہ سمجھتا کیا ہے منطحہ کو مجھ سے بچا کر لے گیا تو کیا بھائی کی زندگی میں واپس لے آئے گا اس کی بھول ہے بھائی کو میں اپنا یقین دلاؤں گا بھائی مجھ پر یقین کرے گے اس ہاشر پر نہیں شانی کو کہتا وہ اپنے زخموں کی مرہم پٹی کرا رہا تھا شانی نے نفرت انگیز انداز میں اس کے جاند دیکھا یک دم اس کا دل جہا حمدان کو جان سے مار دے منتحہ کے ساتھ اس کا درد آمیز رویہ شانی جیسے شخص کی آنکھوں میں آنسو لے آیا تھا زب کی آخری حد پر تھا جب ہاشر وہاں آیا ورنہ آج وہ حمدان صدیقے کو مار ہی گئی تھی اپنی طرف سے وہ منتحہ کو رب کی امان میں دے چکا تھا حمدان تو ریسٹ کر میں تیرے لے کچھ کھانے کو لاتا ہوں اس کی باقواس مزید سننے کی اس میں تاب باقی نہیں تھی تیزے سے اٹھ کر رویٹ سے باہر نکلتا چلا گیا منتحہ کی خیریت معلوم کرنا اس وقت سب سے ضروری کھام تھا منتحہ بھابی کیسی ہے لائبا جی شانی کی آواز سن کر آنکھوں میں نمی فر سے ابری وہ ٹھیک نہیں ہے شانی اس کے لئے دعا کرو وہ زندگی اور موت کے بیچ الجی ہوئی ہے اللہ پاک سب ٹھیک کرے گا آپ روئے مت کازان بھائی آگئے نہیں وہ ابھی تک نہیں آیا شانی ہمدان کہا ہے وہ میرے ساتھ ہے اور یقین کرے میرا دل کر رہا ہے میں اسے جان سے مار دوں نہیں شانی یہ گزب مت کرنا اسے سزا دینی والی اگر کوئی ہے تو وہ منتحہ ہے تم اپنے ہاتھ گندے مت کرنا شانی اپنی بہن کی بہن مان بھرے انداز میں کہ اس نے گویا شانی کو انتہائی اقدام سے روکا میں نہیں کر رہا کچھ بھی پس آپ مجھے اطلاع دیتی رہیے گا رکھتا ہوں کئی ہمدان نہ آ جائے کال کٹ کر لائبہ فون سائٹ پر رکھے دیوار سے ٹیک لگا گئی چند گھنٹے پہلے گازان کے آفیس سے نکلنے کے بعد لائبہ ہر طرف سے ناؤمید ہو چکی تھی دل چاہ رہا تھا کہ فوٹ فوٹ کر روئے کچھ بھی کر کے اسے منتحہ کو بچانا تھا فون پر ہوتی کال بیل نے لائبہ کی توجہ کھجی ان نون نمبر دیکھ کر اس نے کال اٹھانا مناسب نہیں سمجھ لیکن اچانک اس کے من میں کیا سمائی کہ اس نے کال ریسیو کی لائبہ میں شانی بات کر رہا ہمدان کا دوست پلیز آپ بھی طرح سال بعد لائبہ خان نے آج حاشر علی کی آواز سنی تھی جو پہلے سے بار آف ہو چکی تھی حاشر پلیز فون مٹ کٹیے گا منتحہ کی جان خطرے میں ہے کیا ہوا مس لائبہ اور آپ کو کیسے پتا کہ منتحہ کی جان خطرے میں ہے حاشر یہ وقت سوال جواب نہیں ہے اس وقت منتحہ کو بچانا اہم ہے آپ کو میں لوکیشن اور ایک ویڈیو بھیج رہی ہو آپ خود دیکھ لیں ویڈیو دیکھ کر حاشر کے آف ساب بھی جن لائے اس کا مجرم اب منتحہ کا مجرم بھی بن رہا تھا آگا جان بھی یہ خبر سن کر یہ پرے پورے گھر میں خبر فیلی آفاق بھی تیزے منتحہ کو تلاش کرنے کے لئے نکلا تھا آج اگر منتحہ سلطان جندہ تھی تو اسے بچانے والا وہی ستمگر تھا جس نے کبھی الزام لگا کر اسے برباد کیا تھا آج منتحہ کو بچا کر اس نے شاید اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کیا تھا ڈاکٹر منتحہ کیسی ہے پورے تین گھنٹے بعد ڈاکٹر روم سے باہر آئی تھی آکسیجن کی گمی کی وجہ سے انڈر آبزرویشن رکھا گیا تھا ڈاکٹر کے باہر آتے ہاشر بیچانی سے آگے بڑا دیکھیں ان کی حالت بہت کرٹیکل ہے اور پلیز انہیں یہاں بلائیں اور فیلال ہم کچھ نہیں کہ سکتے لائبہ فوراں ہاشر کے نزدیک آئے گازان کو میں بارہ ٹرائ کر چکی ہوں لیکن ان کا نمبر نوٹ ریچبل آ رہا ہے منتحہ اگر کوئی زندگی کی طرف لا سکتا ہے تو گازان صدیقی ہے لائبہ کی تفکر میں ڈوبی آواز سن کر ہاشر بھی پر سوچ ہوا میں کرتا ہوں گازان کو فون تو مجھے اس کا نمبر دو ہاں میں دیتی ہوں لائبہ سے نمبر لے کر وہ باہر کی جانی بڑھا ایک بار تو ہاشر بھی گازان صدیقی کا نمبر ڈائل کرتے ہوئے سوچ میں دوبا کہ وہ کیا بات کرے کوئی نیا انظام اس کی ذات سے نہ جڑے لیکن حمد جمع کی اس نے آخر کار نمبر ڈائل کیا بیل جا رہی تھی اور ادھر ہاشر کے سانس کی روانی بڑھ رہی تھی دور کہیں فجر کی آزان سنائی تھی تقریبا چوتھی بیل پر کال پک کی گئی گازان میں حاشر علی حمدانی بات کر رہا ہوں میں تمہیں پہچان چکا ہوں تمہارا نمبر میرے پاس سیو ہے کس لیے فون کیا گازان کا انداز کافی سپاٹ تھا لیکن نہ جانے کیوں حاشر کو ٹوٹا بکھرا لگا گازان منتح ہسپٹل میں ہے اور اس کی حالت کافی کرٹیکل ہے یہ یہ کیا کہہ رہے ہو میں منتح ہسپٹل میں تمہارے پاس گازان میں تمہیں ایڈریس سینڈ کر رہا ہوں تم جلد جلد یہاں پہنچ ہاشر مجھے بتاؤ منتح کو کیا ہوا وہ منتح ہاشر کی زبان لڑ کھڑائی گازان منتح کی حالت بہت خراب ہے تم یہاں آؤ تفصیلا بات کرتے یہ وقت سوال جواب کا نہیں وہ تمہیں ہی پکار رہی ہے دیکھو وقت بہت کم ہے تم جلد جلد یہاں پہنچ میں آ رہا ہوں میں بس دس منٹ میں پہنچ رہا ہوں دل میں رب کو پکار ہی ہسپٹل کے جانب روانہ ہوا زندگی کی نوید اگر ہاشر کو سمجھ آ رہا تھا ایک طرف مندہ کی پریشانی دوسری جانب اپنے مجرم کو دیکھنا ہاشر کے لئے شاید آج ضبط کی حد تھی چار سال بعد جویریا اپنی سزا اور جزا سمیت اس کے سامنے موجود تھی جویریا اپنی سیٹ سے اٹھ کر ہاتھ میں چھوٹی سی پوڑلی ڈھام کر باہر کی جانب بڑی تھی کہ سامنے اسے یک ٹک دیکھتے ہاشر سے ٹکرائی ماف کر دے گلتی سے باقی مانتا الفاظ جیسے زبان نے روک دیئے تھے سامنے موجود ہستی کو دیکھ گویا جویریا کی اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی قدم بے سافتہ پیچھے کی جانب کھس کے ہاشر اب بھی سکتے سے کی قیفیت میں کھڑا تھا ہاشر مجھے ماف کر دو پلیس کچھ نہیں کہنا قدم پیچھے کی جانب لیتی وہ بے بے سی سے گویا ہوئی ہاں میں کیا کہو سوٹ پہنے وہ نقصق سی تیار جویریہ سے بہت الگ تھی آنسو لڑک کر گال پر بہار تھما بولو جویریہ کتنا خوش ہو کیا میری دی گئی دولت کم تھی جو اس طرح زندگی گزار رہی ہو کیا ہوا کیا ہمدان نے کچھ نہیں دیا یا تمہیں اپنایا نہیں تمہارا عاشق ملا نہیں ابھی تک تم سے یا یوں کہوں کس نے تمہیں اس قابل نہیں سمجھا بہر جویریہ گناہ اگر کرتا ہے تو سزا بھی پاتا ہے تم نے گناہ کیا تو تم نے سزا پالی اور میرے گناہوں کی سزا مجھے تمہاری صورت میں مل گئی میرا بچہ بچ گیا تھا جویریہ شاید اللہ پاک اسے ناپاک ہاتھوں سے بچانا چھاتے تھے اس لئے اسے زندگی بکھر تھی تو رکھے سے کہہ اس نے جویریہ کی جانب دیکھا مقابل کی نظرے بھی گویا حاشر کی جانب اٹھی آنکھوں میں گئی یقینی واضح تھی میں نے اسے بتا دیا تھا کہ اس کی ماں مر چکی ہے دیکھو آج وہ سکون بھری زندگ کی جی رہا ہے حاشر کب کپ پاتے لبوں سے محض ایک لفظ نکلا اس اورنے کو اپنے سر کی زینات بنا لو شاید کچھ کفارہ ادھا ہو جائیں بنا اس کی جانب دیکھے وہ تیزی سے اندر کی جانب بڑھ گیا تہی دامن سی کھڑی آنکھوں میں بھری نمی لیے وہ حاشر منطحہ کہاں ہے ویحال زگازان سدھی کی آخر پہنچ چکا تھا یہ صفر جیسے اس نے کانٹو پر کٹا تھا یہ صرف وہی جانتا تھا یا پھر اس کا رب ہاشر بتاؤ منطحہ کے ساتھ کیا ہوا ہے کہاں ہے وہ آئی سی میں ہے ڈاکٹر اس سائٹ پر ہوا اندر داخل ہوتے اس کے قدم تھمیں گویا لمحوں کی مسافت صدیوں کی معنی لگی غازان منطحہ کی مندھر بھری پکار سمات سے آن ٹکرائے یہ پکار تو اس کی زندگی تھی لیکن آج یہ پکار خاموش تھی اس کی مطائعہ حیان مختلف مشینوں میں جبری بے حال سیلیٹی تھی بیوی لبس سرسراہت کی معنی نکلے اور خاموش فضا میں گم ہوئے غازان صدیقی قضب ٹوٹا راکھوں سے نکلتا آنسو بڑی ہوئی داری میں جزب ہوا آکسجن اگر منطحہ میں کم ہوئی تھی تو سانس غازان صدیقی کی بھی اکھڑ رہی تھی دو جسم ایک جان تھے اور دونوں کے جان آج تکلیف میں اٹی تھی بھاری ہوتے قدم اٹھائے اور منطحہ کے جانے بڑا اس کے قریب اس کا ہاتھ تھامتا اس کے سفید ماتھے پر ہونٹ رکھ کر اس نے اپنی آنکھ سے نکلا مزید آنسو منطحہ کے چہرے پر گرایا گازان صدی کی اپنی ذات کا انفرادی شخص فیصلوں میں اٹر رہنے والا اپنی مطائے حیات کو رونے سے روکنے والا آج خود اپنے فیصلے توڑ رہا تھا آج خود منطحہ کو تکلیف میں دیکھ کر رو رہا تھا بیوی آپ کا گازان آگیا ہے ایک بار پکاریں دیکھیں میری جانب دیکھیں بیوی میں روٹ جاؤں گا آنکھیں کھلیں دیکھیں میں نے آپ کو معاف کیا منطحہ کا گال تیرے سے تھپ تھپا کر اس نے منطحہ کا روک اپنی جانب کیا سائیٹ گال پر سوجر اور آکسیجن ماسک سے فٹا ہوا ہونٹ دیکھ کر گازان کی جان ہلک میں آئی گازان کے ہاتھ نے شاید منطحہ کے چہرے کی ہلک بگار دی تھی بیوی یہ سب میری وجہ سے ہوا میرا قصور اپنے ہاتھ کو دیکھتا ہو تکلیف سے گویا ہوا میں نے آپ پر ہاتھ اٹھا کر خود کو گرا ہوا ثابت کر دیا جانتا ہوں میں تکلیف کا ذریعہ بن گیا ہوں لیکن اپنے گازان کو ایسے سزا تو مد دے ایک بار میری جانت دیکھے منطحہ کا ہاتھ تھام کر اسے لبو سے لگاتا وہ پرنم لہجے میں انتجا کر رہا تھا بیوی منطحہ کی سانسوں میں تیزی بڑی اور ہاتھ میں گویا تھوڑی سی حرکت گازان کو زندگی کی نویت دے گئی منطحہ کا ساکت وجود ہلکا سا ہیلا تھا لبو سے سرکتا ہوا گازان کا نام اس نے واضح سنا جی گازان کی جان میں ہوں یہاں آپ کے پاس ادھر دیکھے منطحہ کا سانس تیزی سے اکھڑ رہا تھا گازان کو کسی انہونی کا شدت سے احساس ہوا منطحہ میری جان کیا ہوا میں ابھی ڈاکٹر کو بلاتا ہوں تیزی سے وہ باہر کے جانی بڑھا لیکن یک دم منطحہ نے اس کا ہاتھ مٹھی میں دبوچھا گازان اگدام اچھی آواز میں چلایا ڈاکٹر کی ٹیم تیزی گازان مر جائے گا دیکھیں سر آپ کی باتیں ان کے حواظ بگاڑ رہی آپ کچھ دیر کے لئے چلے جائیں باہر جائیں ہاشر بھی ڈاکٹر کی ٹیم دیکھ کر فوراں گازان کے پاس آیا سسٹر ان کے اکسیجن کم ہو رہی ہے سر پلیز آپ انہیں باہر لے ہمیں تیزی سے لیے باہر آیا گازان ایک روبوٹ کی مانین چلتا ہو چلا گیا کریڈور میں آ کر اس نے جھٹکے سے ہاشر سے بازو آزاد کروایا منتحہ کہاں ملی تمہارے پاس کیسے آئی منتحہ کیا کیا تم نے اس کے ساتھ بولو ہاشر آ کے پر کر اس نے ہاشر کا گریبان تھاما گازان پلیز ہاشر کو چھوڑو اس کا کسور نہیں دیکھو میں تمہیں سچا ہی بتاتی ہوں لائبہ کی آواز سن کر وہ اکدم چونکا تم یہاں کیا کر رہی ہو کیا کیا ہے تم دونوں نے منتحہ کے ساتھ بولو گازان کی آواز میں دھار نمائی تھی ہم نے کچھ نہیں کیا گازان اگر کرنے والا کوئی ہے تو تمہارا بھائی ہے یہ سب کی ادھارہ اسی کا ہے تمہاری بیوی کو اس حال میں پہنچانے والا کوئی ہے تو وہ ہمدان صدقی ہے یہ کیا کہ رہی ہو تم اب منتحہ نہیں تو کیا تم میرے بھائی پر ازام لگاؤ گی گازان مس لائبہ میں بلکل ٹھیک کہہ رہی ہے یہ گازان یہ سب میری وجہ سے ہوا آٹھ مہا پہلے ہمدان مجھے انگلین میں ملے تھا وہیں میں نے اسے یہ حقیقت بتائی کہ تمہاری بھاوی پہلے بھی کسی کے نکاح میں مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میری بات کا اس حد تک غلط طریقے سے تم تک پہنچ جائے گازان میں جانتی ہوں میں گنے گار ہوں لیکن میں جھوٹ نہیں بول رہی وہ مندہ کے ساتھ زیادتی کرنے والا تھا انگلیہ چٹکاتی وہ شدد گریہ سے بولی حمدان نے سب فساد پھیلائے ہے بس لائبہ خاموش ہو جاؤ پلیس ایک لفظ بھی مت بولنا میں مزید نہیں سن سکتا تیزی سے اٹھ بہار کے جان بڑا حاشر بھی تیزی سے گازان کے پیچھے آیا گازان رکو یہ جوش کا نہیں ہوش کا وقت ہے رکو میری بات سنو تم سچا ہی گازان کے قدموں نے اس کا مزید ساتھ دینے سے انکار کیا مسٹر گازان اس فائل پر آپ کے سائن چاہیے آپ کی بیوی کی جان خطرے میں ہے ان کے ساتھ زیادتی کی بجائے انہیں اگر کچھ ہوا تو آپ بھی اس ہسپیٹر میں نہیں رہیں گی دیکھیں سر زندگی موت اللہ کی ہاتھ میں ہے ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں باقی اس رب کی مرضی ہے آپ اس پیپر پر سائن کر دیجئے کامتے ہاتھ لب بھیج کر اس نے پین کو تھاما اور اپنے نام کے چند لفظ پیپر پر لکھے میری بیوی کو کچھ مت ہونے دیجئے گا پیپر کو چھوڑ کر وہ باہر کے جانے بڑھا دو دن گزر چکے تھے نہ منتحہ سلطان خوش آیا نہ کازان صدقی کی زندگی پر سکون ہوئی دعائیں التجائے نہ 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 ساری رد ہو رہی تھی پانچ وقت نماز شخص پہلے سے زیادہ عبادت گزار بن چکا تھا محبت کی نجانے کون سی رمز گازان صدقی کے دل میں تھی کتنے بڑی سچائی کے بات بھی منتحہ سلطان کی خیر و آفیت مانگ رہا تھا گازان صدقی کی تھا وہ کوئی عام شخص نہیں تھا جو اتنی بڑی سچائی کے بعد منتح سلطان کو چھوڑ دیتا گازان اگر منتح کی جان تھا تو اس کے لئے روح کی مانگ تھی دو دن گازان صدقی کی صدی کی مانگ تھی صدقہ خیرات منت کیا کچھ نہیں وہ مانگ چکا تھا دعا فقط یہ تھی کہ اس کی زندگی اس کی روح سے مل جائے ونہ وہ بھی زندہ نہیں رہ پائے گا حمدان کے معاملے میں خاموش تھا اور یہی چیز حاشر کو چونکا رہی تھی لیکن وہ بھی خاموش تھا منتح کی حالت کے پیشے نظر سب اپنی جگہ خاموش تھے اثر کہ اس کی آنکھیں کھل چکی تھی بی یک تم گازان آنکھیں بڑھا منتح نے فوراں زوبیا بیگم کی باہوں میں بنہ ڈھونڈی اور گازان کی جانب سے رک موڑا گازان کے قدم دھمے منتح کی آنکھوں مجھے بے اعتباری واضح نظر آئی امی انہیں کہیں چلے جائیں ہرکان کر گئی بیوی میں گازان میری بات سنیں امی منتح اقدم جی وہ مزید زوبیا بیگم کے ساتھ چھپ کی اور گازان زندگی منتح سلطان کی بے اعتباری دیکھ کر ہارا تھا منتح کی جانب بڑھتے بازو پہلو میں گرے منتح کی حالہ چیف چیف گازان کو بھاوی نہیں آئی گھر میں داکی لوتی ہمد کی آواز سن کر لب بھینج کر اس نے اندر کے تنفر کو روکا نہیں سپارٹ انداز میں کہہ کر اوپر کے جانب بڑھ گیا منتح کی بیعتباری نے آج قازان صدیقی کو ایسا توڑا تھا کہ شاید قازان صدیقہ کے دل بلایا تھا نہ جانے وہ کیا سوچ کر بیٹھا تھا جس کا علم اب تک کسی کو نہیں ہو پایا تھا حمدان کو اس نے کہہ کر مطمئن کیا تھا کہ منتحہ اسے کسی روڈ پر ملی تھی حمدان بھی اگدم سہمہ تھا لیکن دو دن سے اس کا نارمل رویہ دیکھ جسے مطمئن ہو چکا تھا کمرے میں آ کر وہ ملگر جسے حلیے میں مسافت زدہ مسافر کی طرح کاؤچ پر بیٹھ گیا کمرے کو اجنبیت بھری نظروں سے دیکھ تھا وہ شاید اس کمرے میں گزری محبت بھری آدو کو دیکھ رہا تھا جو ان دونوں نے ساتھ مل کر بنائی تھی جن میں ان کی محبت بھری باتیں وعدیں وفائیں سب محفوظ تھی آبان کی پیدائش سے پہلے کازا نے بارہ اسے کہا تھا کہ نیچے شفٹ ہو جائے لیکن منتہ نہیں مانی تھی اس وقت کو یاد کرتے وہ شاید انہی لمحوں میں جا جکا تھا بیوی میں سوچ رہا تھا کہ آپ نیچے شفٹ ہو جائے کیوں یہاں کیا پروبلم ہے آپ کی طبیعہ ٹھیک نہیں رہتی ایسے میں اوپر نیچے کے جکر آپ کو مزید کمزور کر دیں گے بس یہی وجہ منتہ نے دیرے سے رضی کھو کر کہا جی یہی وجہ گازان نے حیرت سے منتہ کے جانب دیکھا جو اس کی بات کو نورمل لے رہی تھی گازان یہ کمرہ آپ کی میری محبت بھری باتوں سے بھیکتا ہے پھر میں اس کمرے کو کیسے چھوڑ دوں آپ کے آفیس جانے کے بعد یہ کمرہ مجھے آپ کی موجود کی آپ کی خوشبو کا احساس دلاتا ہے یہ سادھا کمرہ بھی مجھے رنگوں سے بھرا لگتا ہے پھر ان رنگوں کو چھوڑ کر میں کیوں بیرم دنیا میں جاؤ اور جہاں تک بات ہے اوپر نیچے کے چکر لگانے کی میرے لئے یہ باہیں کافی ہیں منتحہ کی دیرے سے گازان کی طوانہ بازو پر ہاتھ رکھ گازان سینے پر سر رکھ کر اپنا مو چھپایا گازان کے لبوں پر اس کے انداز اور اس کی باتوں سے مسکرات نمودار ہوئی یہ خیال مجھے کیوں نہیں آیا کہ میری باہیں ہی میری بیری کے لئے کافی ہے منتحہ دیرے سے مسکرائی اور مو مزید نیچے کیا اب مو کی گرفت مضبوط کی تھی یقدم و خواب کسی قیفیت سے جاگ اور منتحہ کو تلاش کیا لیکن وہاں منتحہ کی مقصوص محق کے علاوہ کچھ نہیں تھا منتحہ کی نقرائی حسی اس کے محبت بھرے الفاظ کازان کا روم روم محسوس کر رہے تھے لیکن یہ محض خیالات تھے حقیقت اس سے بہت دردناک تھی منتحہ سلطان کازان صدقی سے روٹ کر جا چکی تھی بینہ اس کا قصور بتائے بینہ کوئی الزام لگائے وہ بس اس کو آج خود سے جدا کر گئی تھی آج کازان صدقی کی بھوک پیاس تو زور سگریٹ کی طلب بھی مٹ چکی تھی منتحہ کی ہوش میں آنے کی خبر جہا سب کو زندگی کی نویت دے گئی تھی لیکن وہ بینہ کسی کو بتائے حویلی لوٹ چکا تھا منتحہ سلطان کا سامنا کرنے کی اس میں حمد باقی نہیں بچی تھی پورا ایک دن گزار کر وہ دوبارہ ہسپیٹل نہیں گیا تھا ڈیڈی چاہیے مامانی ڈیڈی ماریا کے کمرے کے پاس سے گزرتے اسے آبان کی آواز سنائی دی اگدم اس کے قدم تھمے ہلکا سا نوک کر کے وہ کمرے میں داخل ہوا سامنے ایک اجنبی شخص کو دیکھ کر آبان اگدم سہما اور ماریا کے پہلو میں چھپا کیا ہوا ہے آبان کیوں رو رہا ہے یہ پیارا سا بچہ ماریا کو آنک اشارے سے خاموش رہنے کا اشارہ دیا آبان یہاں آؤ میرے پاس بازو سے پکڑ اس نے آبان کو اپنی جانب کھچا آبان اگدم اونچھے آواز میں چھلایا نہیں آپ بیڈ انتل ہو آپ اسٹرینج ہو میں نہیں آوندہ دہدی منہ دیا تھا مامانی مجھے پتروں ماریا کا پلو کھشتا وہ ہاشیر سے دور ہوا ماریا ولی کی موٹر بائک کہاں ہے وہ بہت فاس چلتی ہے چلو آو ہم چلاتے ہے ماریا اس نے آبان کی جانب دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا بھائی اس پر پلوز بھی ہے چلے بھائی آپ اور ولی بائک پر بیٹھنا میں آپ کے پیچھے بیٹھوں گے پھر پاک چلیں گے اور وہاں ہم آئس گریم کھائیں گے ماریا ولی کو بلاؤ پھر چلتے ہیں ماریا آبان کو لے کر باہر کی جانی پڑی آبان کی تو توجہ اپنے پیچھے موجود ہاشیر پر تھی کہ کہ وہ اسے پیچھے سے نہ پکڑ لے ہاشیر دیمہ سا اس کی شہد رنگ آنکھوں کو دیکھ کر مسکرائی جو بلکل منتحہ جیسی تھی ماریا کچھ دیر بعد آبان اور ولی کو لے کر اندر داخل ہوئی ہنین آفاق ماریا کا بیٹا اس وقت اپنے بابا کے ساتھ تھا پاپا ولی بیساکتہ ہاشیر کی باہوں میں سمایا اس کے گال پر لب رکھ کر وہ ہاشیر کے گلے میں بازو ہائل کر گیا ولی آؤ ہم پارک چلتے وہاں ایک بہت بڑا ٹیڈی بھی ہے جو میں آپ کو لے کر دوں گا ولی بیساکتہ جہ اور اور آبان کی جانب دیکھ گویا ہوا آبان آپ بھی آج ہمارے شاہد آپ بھی جو کروگے آبان ولی کی جانب بھی متوجہ تھا لیکن ابھی بھی ماریہ کے پلو سے لگا کھڑا تھا جاؤ آبان انکل اچھے ہے ماریہ نے اس کو تھوڑا سا آگے کیا آبان نے نے ایک جانب ولی کو اور دوسری جانب آبان کو گود میں اٹھایا آبان بے سافتہ کھل کھلایا پہلی مرتبہ وہ ایسے کسی کے گود میں آیا تھا ہاشر اس کا فولہ ہوا گال چونتا دونوں کے کھلیے لون کی جانب پڑ گیا لون میں ہاشر کے ساتھ کھلتے وہ یک زوبیہ بگم نے آبان کو گود میں اٹھا کر منتح کے قریب کیا منتح نے فورا سے باہوں میں بہنچا اور آنکھوں سے تیزی سے آنسو بہے میرا بچہ میری جان اس کا مو چونتی وہ باولی ہو رہی تھی پورے پانچ دن بعد اسے آج اتنا لخت جگر دیکھنا نصیب ہوا تھا تو کیسے نہ دیوانی ہوتی ایک یہی سہارہ تھا جو اس کے پاس بچہ تھا منتح اندر چلو اتنی دیر کھڑے رہنا تمہارے لئے ٹھیک نہیں ہے زوبیہ ویگر نے آبان اس کی گود سے لینا چاہا لیکن اس نے سکتی سی آبان کو خود میں بہچا نہیں میں میں بابان کو کسی کو نہیں دوں گی وہ میرا بیٹا ہے منتح وہ کہیں نہیں جا رہا یہ تمہارے پاس ہے آؤ اندر چلو آبان کو زبرد دسی لے کر منتح کو سہارہ دی وہ اندر کی جانی بڑی پاچ سال پہلے کا وقت پھر لوٹ آیا تھا آج پھر منتح سلطان جاتا تو شاید اب بات مزید بگڑ جاتی گازان سدی کی منتح سلطان کو رک مورت دیکھ کر ایک منٹ بھی نہیں رکا تھا دور کھڑا حاشر حمدانی حسرت سے منتح کی پوشت دیکھ رہا تھا کہ کبھی یہ وجود اس کے اختیار میں تھا جس پر وہ ایک عام سی نظر ڈالنے کا روہدار نہیں تھا اور آج جب وہ چیز دسترس سے جو جا چکی تھی دل اسی کی تمنہ کر رہا تھا بابا دور بائیک پر موجود والی کے آواز پر وہ اگدم اس کی جانے متوجہ ہوا اور اپنی نظروں پر اسے شدت سے شرمندہ کی محسوس ہوئی والی کو محبت پاش نظروں سے دیکھتا وہ اس کی تبیہ ٹھیک نہیں سر از بات محلا کر منطح کے ساتھ چپ کا منطح نے بھی اپنی باہیں فیلا کر اسے اپنے قریب بٹھایا دیدی آپ تہاں تھی میں نے آپ تو اتنا مش دیا دیدو بھی بہت روئے وہ تو ممانی تیرے تھی میلے بیبی کا خیال رکھنا گازان کے ذکر پر منطح قدری اکبار کی دھڑکا اور عیدگیر دیکھ کر اس نے خود کو مطمئن کیا ممان آپ تو چاچو لے گئے تھے منطح اس کے اگلے سوال پر چونکی آپ کو کیسے پتا منطح نے حیرت سے پوچھا ممان چاچو روم میں آئے تھے پھر آپ چلی گئی میں بابا تو بتایا تھا پل وہ سیٹ تھے انہوں نے تجھ نہیں تہا آبان کی بات شروع ہو چکی تھی منطح کے گال پر اپنے نھنے ہاتھ رکھ اس نے متوجہ کیا آبان منطح نے تنبیہ کی لاش بات ہے آج ایک انتل ہے انہوں نے مجھے اور ولی کو دودھ م اٹھایا ممہ ہم دونوں کو اٹھایا دیدو تو مجھے بھی ولی جیشہ بھائیہ لینا ہے پھر وہ دونوں ہمیں گودھ م اٹھائیں گے منطح کی آنکھیں اس کی فرمائش پر ایک دم نم ہوئی آپ کے دیدو نے مجھے آج ان سے دور کر دیا ہے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ خواہش آپ کی کبھی پوری نہیں دو ہو سکتی دیدی بھائیہ لینا ہے آبان سوچا ورنہ دوبارہ چلی جاؤں گی صفاقی سے کہہ کر وہ آبان کو سہما گئی نو دیدی میں نہیں جانے دوں گا منطح کے ساتھ ریڈ ٹاپ پہنے شائنہ نکسک سے تیار اپنی نیو بوائی فرینڈ کے ساتھ ہوتل میں موجود تھی یہ ایک آلہ پائی کا ہوتل کا کمرہ تھا جہاں سنی نامی لڑکا اسے لائے بیبی ٹینشن نہ لو پس کچھ دیر یہاں ٹائم سپینڈ کریں گے پھر کسی ریسٹورنٹ میں لنج کریں گے سانی میں یہاں کمفرٹیبل نہیں ہوں چلو کہیں اور چلتے ہیں شائنہ کے ماتے پر پسینہ نمائی ہوا اوہ می بیبی بازوں سے پکڑ کر اس نے شائنہ کو اپنے اوپر گرائیا سانی چھوڑو مجھے میں جا رہی ہوں اپنا آپ سانی سے چھوڑواتی وہ جھنجلائی نو جان ابھی تو ہاتھ لگی ہو اس سے پہلے وہ اس کے چہرے پر جھگتا کسی نے زوردار آواز میں دروازہ دھڑا دھڑا شائنہ اگدم چونکی اور خود کو سانی سے آزاد کروایا اس سے پہلے بیٹس اٹھتی کچھ لیڈی پولیس اور ایک اسپیکٹر تیزی سے اندر داخل ہوئے شائنہ کرم یکدم فک ہوا اس چیز کا کبھی اس نے تصور بھی نہیں کیا تھا تیزی سے اٹھ کر وہ باہر کی جانی بھاگی لیکن پیچھے موجود میڈیا اور لیڈی آفیسر نے اس کی بازو پکڑ کر ایک زوردار چماٹ اس کے موہ پر ماری چھوڑو مجھے میں نے کچھ نہیں کیا سانی نامی وہ لڑکا بھی سہما سا ایک جانب کھڑا تھا ادھر آؤ تم تم لوگ پہلے ماں باپ کا نام بدنام کرتے ہو پھر ماں سون بن کر کہتے ہو میں کچھ نہیں کیا چل ساتھ کھڑی ہو تیری اچھی سی فوٹو لینی ہے میڈیا کو اشارہ کر کے اس نے دھڑا دھڑ ان دونوں کی تصاویر لی چھائنا کی حالت تو کٹو تو بدن میں لہو کی مانت تھی چل اب نیچے چل اب یہ تصاویر تیرے باپ کو ہی دکھائی جائے گی پل بھر میں قسمت نے پلٹا کھایا اور آر چھائنا کو وہ قسمت اس مقام پر لائی تھی جیسے وہ کبھی منتحہ کو لائی تھی اس کو بالوں سے پکڑ دی ایک کانسٹربل نیچے کے جانب بڑھ گئی اپنے بال چھڑواتی وہ گھسٹتے ہوئے نیچے جا رہی تھی بھائی آپ بھابی کو کیوں نہیں لا رہے آخر ایسی کیا وجہ جو آپ ایسا رویہ افتیار کر چکے ہیں منتحہ کو گازان سے جدہ ہوئے آج پورا ایک مہینہ ہو چکا تھا اس ایک مہینے میں ایک خاموش سمندر کی معنی تھا حمدان کو ایک وہم بھی تھا کہ منتحہ یا لائیبہ نے گازان کو کچھ نہ بتایا ہے لیکن اس کا نورمل رویہ اسی وہم پر پانی ڈال دیتا اس پر ایک مہینے میں گازان نے خود کو روبوٹ کی معنی بنایا تھا جس کے ساری جذبات منتحہ اپنے ساتھ لے گئی تھی آج پورا ایک مہینہ ہو چکا تھا گازان صدیقی ٹس سے مس نہیں ہوا وہ اب اس گھر میں بروز تھے بزاہر کا آزان سے ہم دردی کرتا اپنی دنیا میں جی رہا تھا کالب سے نکلتا اپنی گاڑی کی جانی پڑا جب اپنے پیچھے سے کوئی نسوانی آواز محسوس ہوئی گاڑی پر رکھا ہٹا کر جب اپنے پیچھے موجود جویریا کو دیکھ کر جھٹکے سے خود سے دور پھینکا اے لڑکی کون ہو تم کیوں چپک رہی ہو جویریا یکدم سڑک پر گری آنکھوں میں یکدم حیرت اُبری کیا پاکل ہو اپنے غریض وجود سے میرے کپڑے خراب کر دیئے کیا چاہیئے والٹ نکال کا اس نے چند نوٹ اس کی جانی پھینکے جویریا کے آنکھیں حیرت سے پٹھی ہمدان میں جویریا ہوں صدمے سے کی قیفیت میں بولو کون جویریا پیسے دے دیئے ہے نکلو یہاں سے ہمدان یہ آخری پکار تھی جو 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 جویریا کی موہ سے نکلی تھی تم جیسی گندی لڑکیوں سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے تمہاری اوقات بھی نہیں ہے کہ میرے برابر بیٹھو اور تم میرے وجود سے ٹکرائی لہجے میں موجود تحکیر جویریا کی آنکھوں میں آنسو کا موجب بن گئی اٹھو یہاں سے نکلو نہ جانے کہاں کہاں سے آ جاتے ہیں گلیز لوگ بازو سے پکڑ اس نے جویریا کو دور ٹرولر کی آواز بھی نہیں سن پائی اگدم اس کا وجود ہوا میں اڑا زمین پر آیا تھا اور دونوں ٹانگوں پر سے گسرتا ٹرولر اس کے وجود کے پر گھٹے اڑا گیا لوگوں کا جمع گفیر اکھٹا ہو رہا تھا لیکن کوئی بھی اسے ہسپیٹل پہنے کا رویدہ نہیں تھا دور کھڑا شخص یہ منظر دیکھ کر مزید وہاں نہیں رکھ آیا اور اپنی گاڑی لے کر وہاں سے نکلتا چلا گیا دوسروں کو بے سہارہ کرنے والے آج بینہ کسی سہارے کے اپنے ناپاک وجود کے ساتھ عبرت کا نشانہ بن چکی تھی چھن اکہ دکھا ہمدرد لوگوں نے اس پر چادر ڈال کر اس کا کچھ لگ گیا وجود چادر سے ڈھک دیا تھا ناظرین آپ کو بتاتے چلے ایک اور ہوتل پر پولیس ریڈ ہوئی جس میں قریبا چوبدہ لڑکیا اور لڑکے موجود تھے پولیس ایک اور مشن میں کامیاب ہاشر کی آنکھیں حیرت سے پہلی شائنہ پولیس اسٹیشن میں نیوز کاسٹر اب بھی خبریں سنا رہی تھی لیکن ہاشر تو ایک چہرے پر تھم چکا تھا وہ کوئی اور نہیں شائنہ ہی تھی دوسرے چینل پر یہی خبر سر گردہ تھی فون کال اس کی توجہ کی فون پر اشر کا نمبر دیکھ کر اس نے فورا فون پرسیو کی بھائی شائنہ پولیس اسٹیشن میں ہے آہا اشر میں جان چکا ہوں آگر جان کو اس بارے میں کچھ مت بتانا ہو کہ بھائی میں نہیں بتاؤں گا میں وہ جان رہا ہوں آپ پولیس اپنے ذرائع استعمال کر کے سکرین سے شائنہ کا لال ہو چکا تھا بکھرے بال الجھ ہو لیا اس کی درکت ظاہر کر گیا اشر کی آنکھیں سرک انگارہ ہوئی تھی بے شک شائنہ گدل لڑکی تھی لیکن اس کی پہلی محبت تھی اس نے کبھی نہیں چاہا تھا کہ وہ اس مقام پر آئے مٹھیاں بیچ کر اندر اسپیکٹر کے کیبن کے جانب بڑھا اس کو کارڈ دکھا کر کچھ گفتگو کی اور شائنہ کو وہاں سے باہر لیا سامنے موجود اپنے مسیحہ کا چہرہ دیکھنے کے لئے اس نے نظرے اٹھائی تو دل چاہا کہ یہ ہی زمین میں گھر جائے کل جس کی ذات پر اس نے کیچر اچھالا تھا آج وہی شخص اس کی رہائی کی وجہ بنا تھا پھوٹ پھوٹ کر روتی وہ اشر کے سینے سے لگی اشر میں برباد مجھے معاف کر دو میں کسی کے قابل نہیں رہی شائنہ گھر چلو اس کو بازو سے پکر کر سیدھا گھر گھر کے جانب روانہ ہوا ایک کی توبہ بیگم کو سلام کرتا وہ گاڑی لے کر نکلتا چلا گیا دونوں ماں بیٹھیا آج تا عمر نظر اٹھانے کے قابل نہیں رہی تھی گازان کیوں خود کو عذیت دے رہے ہو ایک بار منطحہ کو لے آؤ دیکھنا سب مسئلح حل ہو جائیں گے تنہا سا کھڑا وہ غلط تھی میں تمہیں بھی تمہارے بابا جیسا سمجھتی رہی لیکن تمہیں تو ان کی پرچھائی بھی نہیں ہے میرے الفاظ کی اتنی گھری سزا نہ دو منطحہ کو لے آؤ آبان تمہیں پکار رہا ایک بار اسے لے آؤ خود پر کیوں اتنا ظلم کر رہے ہوں کیوں تنہائی پسند ہو گئے ہو موم وہ میری زندگی ہے جو مجھ سے دور جا چکی ہے اس کے ویگر میں کچھ بھی نہیں ہوں مطلب کچھ بھی نہیں اور جہاں تک لانے کی بات ہے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چھاتا دوٹوک انداز میں کہہ کر وہ سمرین بیگم کو تنہا چھوڑ کر کمرے کے ٹانک بڑھ گیا ہاشر میں تم سے ملنا چھاتا ہوں فون کال پر گازان کی آواز سن کر ہاشر یکدم چونکا ہاشر نے بارہ کوشش کی تھی تو گازان سے بات کرے لیکن شاید اس میں سامنا کرنے کی حمد باقی نہیں رہی تھی آج گازان کا فون آنا ہاشر کو نہیں بیچانی نے گھی رہا نہ جانے گازان صدیقی سے کیا بات کرنا چھاتا تھا وارڈ روپ سے کپڑل لے واشروم کی جانی بڑھا اور چند منٹوں کے بعد تیار ہو کر آگا جان کو باہر جانے کی اطلاع دیتا وہ گھر سے نکلا تھا ولی کو پہلی عریبہ کے حوالے جوپ کے سلسلے میں آئی تھی اور میں سے پسند کرنے لگا تھا حمدان سے اس کا کیا رشتہ تھا تو تم کیوں پوچھ رہے ہو حاشر مجھے سج بتا مجھے آج ہر ایک سج جاننا ہے ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگے منتحہ کی اور میری زندگی اب تمہارے جوابات سے جڑی ہے وہ تمہارے بھائی کو پسند کرتی تھی اور اس سے ناجائز تعلقات تھے لب بھینچ کر اس نے بہت مشکل سے یہ چن الفاظ اپنے موں سے ادا کیے گازان کو یقین نہیں آرہا تھا تو اس کا بھائی فرشتے کا لباس اوڑ کر اندہ سے شیطان سے بھی بتر تھا گازان مجھے بتاؤ تم جویلیہ کو کیسے جانتے ہو اور تم حمدان کو کیسے اپنے گھر رکھ سکتے ہو یہ ایک بات وہ پورا ایک مہینے سے اپنے اندر دبا کر بیٹھا تھا کیا بھول چکے ہو کہ تم اس نے منتحہ کے ساتھ کیا کیا یہ میرے گھر کا معاملہ ہے اور میں اسے اپنے طریقے سے ہی حل کرنا چاہتا ہوں گازان کے دوٹوں کنداز پر وہ خاموش ہوا تم نے منتحہ کو کیوں چھوڑا اگلے سوال گویا حاشر کو قیامت کی گھڑی جیسا لگا جس کا کوئی جواب آج اس کے پاس موجود نہیں تھا اپنے ہاتھ کو دیکھتا ہو جیسے لفظ تلاش رہا تھا حاشر سچ بولنا جھوڑ سے مجھے سخت نفرت ہے میں جھوڑ بولنے کی پوزیشن میں اب باقی نہیں رہا گازان میں تمہیں حقیقت بتاؤں گا لیکن مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا حاشر علی ہندانی میں وعدہ نبھانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں لیکن یہ وعدہ تمہیں نبھانا ہوگا حاشر کے لجمے ایک انکہی سی گزارش تھی کوشش لیکن وعدہ نہیں گازان کہہ کر خاموش ہوا دھوکہ دینا کسی کے جذبات کا خون کرنا قتل سے بڑا گناہ ہے اور جانتے ہو میں نے گناہ کیا ہے کسی کا دل بہت شدت سے توڑا ہے کہ رحم کی ذرا بھی تاثیر میرے الفاظ میں نہیں تھی وہ روتی رہی لیکن مجھے رحم نہیں آیا وہ رنگوں کی دیوانی تھی مجھے رنگوں سے نفرت تھی وہ آزاد فضاء کو پسند کرتی تھی مجھے گھٹن پسند تھی وہ بولتی تھی مجھے خاموشی اپنی طرح بلاتی تھی ہم دونوں بالکل ایک دوسرے سے الگ تھے کچھ میری آنا پرستی کچھ میری فیملی کی سازشیں ہمیں الگ کر گئی اشر اور منتحہ کے تصاویر ہمارے رشتے کے آخری کڑی ثابت ہوئی میں نے اس پر یقین نہیں کیا اور اسے ایک جھٹکے میں چھوڑ دیا ایک قسم کا میں نے اسے دھوکہ ہی دیا تصاویر کیسی کسی تصاویر کازان کی آواز بہت دور سے آتی محسوس ہوئی شائنہ میری خبو کی بیٹی اس نے نجانے کون سے چیلنگ کا بدلہ لیا تھا وہ اسے بہن کی طرح سمجھتا تھا لیکن میری شکی طبیعت نے اس چیز کو غلط رکھ دے دیا دھوکہ دہی کر کے میں نے منتحہ کو خود سے الگ کر دیا اور جب ہم کسی کو دھوکہ دیتے ہیں کسی کو رولاتے ہیں تو بدلے میں ہمیں بھی وہی ملتا ہے اور دیکھو مجھے مل گیا واپس دھوکہ آج میں اچھی آواز میں رونا چاہتا ہوں اسے پکارنا چاہتا ہوں فقط ایک نظر جلتے دل کو سکون کی لہر دے گئی لیکن شاید میری آزمائش ابھی باقی ہے مجھے رونا ہے مرد کا رونا غلط سمجھا جاتا ہے گازان لیکن میرا دل کرتا ہے میں روم اور لوگ مجھ پر ہسے تاکہ مجھے اس کی گئی تظلیل کی تکلیف کا اندازہ ہو مجھے اپنے گناہ کا اندازہ ہو میرا دل کرتا ہے لوگ مجھے تانہ دے تشنوں سے میرے دل کو لہو لہان کر دے مجھے وہ بھی کم لگے گا کیونکہ میرا گناہ بہت بڑا ہے میں موت نہیں مانگتا کہ آسان کیونکہ موت سے میری زندگی کی مشکل آسان ہی ہو جائے گی میں زندہ رہنا چاہتا ہوں اس کے لئے پل پل تڑپنا چاہتا ہوں تاکہ مجھے اس کے ساتھ کی گئی زیادتی کا احساس ہو سب سے بڑے گناہ کی سزا بتاؤں تمہیں نام کی نمی کو رگڑتا وہ ایک نظر گازان کے جانے دیکھ کر نظر چھکا گیا گازان کا سفید پڑتا چہرہ وہ مزید نہیں دیکھ سکتا تھا بولو حاشر ولی ولی میرا ویٹا نہیں وہ ہمدان کی ناجائز اولاد ہے مٹھیاں بیٹھ کر اس نے گہرے درد کے سنگ کہا ایک گہرا سنناٹا گازان کو اپنے اندر محسوس ہوا زبان اس حقیقت کو سن کر گنگ ہو چکی تھی جب تم اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا بولے اس کا بھائی جس پر جان دیتا تھا وہ اس حد تک گرد چکا تھا اس حد تک ظلیل ہو چکا تھا کہ حرام حلال کی تمیز بھول چکا تھا حاشر گازان پلیس کچھ مت کہنا مجھے وہ سزر دل و جان سے خبول ہے آج اگر میرے جینے کا کوئی سہا رہا ہے تو صرف اور صرف ولی ہے گازان منتحہ پاک باز ہے اس کا کردار شفاف آئینے کی طرح ہے میں منتحہ کو منتحہ کو اپنا لو یہ میری التجہ فریاد سمجھ لو یا جو بھی تم سمجھو حاشر جو جوویریا کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور شایدہ وہ تا عمر تمہیں کہی نظر بھی نہیں آئے ہو سکت اسے معاف کر دینا کیونکہ معافی اللہ پاک کو پسند ہے اور مجھے اپنی بیوی کے کردار کے پاکزگی کی گواہی کسی گئر شخص سے بلکل نہیں چاہیے وہ میرے روح ہے اور روح کو وجود کے علاوہ کوئی نہیں دیکھ سکتا حاشر کی بات سرے سے کاٹ کر وہ اسے حقیقت سے آگاہ کرتا ٹائبل سے کیس اٹھاتا حاشر کو صدمی میں چھوڑ کر نکلتا چلا گیا منتحہ یہ تمہارا فون ہے منتحہ نے حیرت سے سے سمریند بیگم کی آواز ابری زوبیہ بیگم نے آنکھ کے اشارے سے سے فون تھامنے کا کہا فون لے کر اس نے کان سے لگایا اس کو فون دے کر زوبیہ بیگم باہر کے جانے پڑ گئے منتحہ سمجھ نہیں آ رہا آپ سے کس طرح معافی مانگو میرا قصور میرا گناہ اتنا بڑا ہے کہ معافی لفظ بھی چھوٹا ہے لیکن بیٹا ماں ہونے کے ناتے ہی صحیح آپ مجھے معاف کر دو مام آپ پلیس معافی مت مانگے یہ میرے ہی کرموں کی سزا ہے جو مجھے ملی ہے منتحہ تلکی سے بولی نہیں نہیں بیٹا ایسا نہیں کہتے لوٹ آؤ گازان پل پل زندگی ہار رہا ہے سب سے دور ہو گیا ہے وہ نہیں جی پا رہا گازان کا ذکر پر گیا منتحہ کا دل مٹھی میں جکڑ گیا آنسو تیزی سے کال پر بہے جسے وہ لب بھیٹ کر روکنا چاہتی تھی مو مجھے دے میں بات کرتا ہوں ہمدان کی آواز گویا منتحہ کی روح پر وار کر گئی بھابی کیسی ہے پلیس فون مت کاتیے گا لوٹ آئیں بھائی آپ کو بہت یاد کرتے ہیں وہ آج بھی میرے ساتھ اپنے جذبات چھیئر کر رہے تھے منتحہ نے تیزی سے فون کاتا اور فون کو خود سے دور فینکا امی امی چیختی ہوئے وہ بیٹ پر سکر کر بیٹھی ہمدان کی آواز اس کی جان ہلکان کر گئی تھی اگر وہ اس کے سامنے ہوتا تو نجانے منتحہ اگلا سانس کیسے لیتی کیا ہوا منتحہ امی وہ ہمدان وہ وہاں وہ میرے بچے کو مار دے گا امی وہ اسی گھر میں ہے گازان نے کچھ نہیں کہا امی وہ وہی ہے امی میں نہیں نہیں جاؤں گی اسی آنی انداز میں چیکھتے چلاتے زوبیہ بیگم کے سینے میں دکی اس کی گھر میں موجود کی کا سن کر زوبیہ بیگم کو بھی کہہ رہے اندیشوں نے گھیرا اب ضروری ہو چکا تھا کہ کازان صدقی سے دو ٹوک بات کر لی جائے بھائی منتحہ بھا بھی نہیں مان رہی میں نے آج بھی ان سے بات کی لیکن ہمدان چہرے پر مصنوعی تاثرات سچائے شدت گریہ سے گویا ہوا تمہاری حمد کیسے ہوئی اس سے بات کرنے کی کیوں کیا تم نے اسے فون ہمدان کو گریبان سے پکر کر سرک انگارہ آنکھیں ہمدان کی آنکھوں میں گاڑے بھائی کیا ہوا اس کو جھٹک کر وہ تیزے سے باہر کی جانب بڑھا موم موم کمرے سے نکل کر وہ لانچ میں آیا کیا ہوا غازان کس نے کہا تھا آپ کو منتحہ کو فون کرے بولے کس نے کہا تھا مونچی آواز میں دھار کر اس نے ہمدان کی جانب دیکھا بیٹا آبان آبان کیا ہاں نہیں چاہتی کہ میں اس گھر کو چھوڑ کر جاؤ تو آئندہ اس گھر میں وہ فون کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور تم اپنی حد میں رہو گے تو اچھا ہے ورنہ مجھے حد بتانا اچھے سے آتا ہے ہمدان کو جھٹکے سے پیچھے کی جانب پھینک کر وہ گھر سے نکلتا چلا گیا اگر مزید ایک منٹ بھی یہاں رکھتا تو شاید آج ہمدان کو قتل کر چکا ہوتا گازان ہم آگا جان بات کر رہے ہیں فون کے دوسری جانب سے آگا جان کی آواز سن کر وہ اکلک بولنے سے کاثر تھا گازان اس سب میں منتح کا کیا قصور ہے اسے کس بات کی سزا دے رہے ہو اگر حقیقت چھپانے والا اگر کوئی ہے تو وہ ہم سب ہے اگر کسی کا قصور ہے تو وہ ہم سب کا ہے اس بچی کو کیوں سزا دے رہے ہو پل پل مر رہی ہے وہ اگر آپ اسے اپنی ساتھ نہیں رکھنا چاہتے تو اسے تلاغ دے دو کم از کم امید کے سہارے تو نہ جی آگا جان گازان شدت سے بولا آگا جان اگر منتح کو آزادی ملے گی تو میرے مرنے کے بعد ہی آج کے بعد ایسی بات مت کیجئے گا بس کچھ کام ادھورے ہیں اپنی امانت آپ کی حفاظت میں دی ہے جلد لینے آؤں گا یقین رکھئے منتح سلطان کے زخم سکون میں بدل دیائے گے اگر جان کو یقین دلا کر اس نے فون کٹ کیا چلو جلدی سے شارٹ پہنو پھر آپ نے چوکلٹ ملک پینا ہے اوکی شارٹ کے بٹن بند کرتی وہ آبان سے مخاطب ہوئی دروازے پر ہوتی دستک نے منتحہ کی توجہ کھیجی آبان تو جیسے موقع کی تلاش میں تھا آبان فوراں باہر کی جانی پڑا اس کا آواز دیتی وہ دروازے تک آئی جہاں ہم نے ہاشر کو دیکھ کر ایک دم ایسا لگت جیسے اس نے کوئی کڑوی نگل لی ہو کڑوی دوائی نگل لی ہو ایک نظر منتحہ پر ڈال کر اس نے نظر جھکائی تم یہاں کیا کر رہے ہو ایک بار پھر آج وہ دونوں روبرو تھے لیکن آج دونوں کی جذبات بدل چکے تھے اگر ایک کا تنفع ختم ہوا تھا تو دوسری جانی بڑھا تھا آج ہاشر معافی کا طلبگار بن کر آیا تھا تم انتہا ایک ظالم ملے کا بننے والی تھی ضروری بات کرنی ہے نظریں اب بھی چکی ہوئی تھی اب کیا ضروری بات رہ گئی ہے میری بربادی کا تماشا دیکھنا ہے اس دن کیا کم دیکھ لیا تھا جو آج پھر لوٹ آئے ہو کیا ہم دردی چتانے آئے ہو خاموش کیوں ہو بولو ہاشر کیا دیکھنا چاہتے ہو ہاشر اگر آج میں برباد ہوں تو اس کی وجہ تم ہو ہاشر کے نسلی افلق اٹھی جن میں بے یقینی تھی تم میری بربادی کی وجہ ہاشر علی صرف اور صرف تم ہو تمہاری وجہ سے آج میں اس مقام پر آئی ہوں کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں بچا کاش تم کبھی میری زندگی میں نہ آتے کاش میرا نام کبھی تم سے نہ جڑتا ہاشر کم از کم آج میں اپنے بیٹے کے ساتھ تنہا تو نہ ہوتی نہ مجھے وہ راج چھپانا بڑھتا نہ میری زندگی برباد ہوتی تم ہو وہ وجہ ہاشر صرف تم شدید نفرت ہے کبھی یہی نفرت تمہیں بھی مجھ سے تھی نا آج مجھے تم سے ہو گئی ہے دل چاہتا ہے تمہارے نام سے جڑا وہ وقت میں صفحہ ہستی سے مٹا دوں کیوں آئے تھے تم میری زندگی میں واپس کیوں نہیں چلے جاتے کیوں کیوں ہاشر کا گریبان تھامے وہ چیختی چلاتی دیوانی ہو رہی تھی ہاشر علی حمدانی آج خالی دامن لیے اس کا چیختنا چلانا سن رہا تھا لفظ تو بہت پہلے اس کی زبان سے ختم ہو چکے تھے تم دونوں مرد میری زندگی میں آئے اور دونوں نے مجھے تباہی کیا ایک نے تو شروع سے اعتبار ہی نہیں کیا بینہ جانے بینہ سمجھے الزام لگا کر تلاق کا دبہ دامن فینک دیا اور دوسرے نے اعتبار کر کے تہی دامن کر دیا ساری عمر ساتھ نبھانے کا وعدہ کیا تھا کہاں گئے اس شخص کے وعدے کیوں نہیں بچایا مجھے کیوں تنہا کر گیا میں نے سچ ہی کہا تھا دنیا والوں کے لئے عشق دعا ہے تو میرے لئے یہی عشق بد دعا کی مانند ہے بد دعا ہوں میں ہاں میں ایک بد دعا ہوں اس کا گریبان چھوڑے اونٹی آواز ان خود کو کوستی وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی منتحہ دوبارہ منتحہ کو پکارا حاشر خدا کے لئے چلے جاؤ مٹھیاں میٹھ کر انگارہ آنکھے لئے وہ زبط کے مراہل سے گزرتا کمرے سے نکلا تھا کہ اگدم ٹھٹک کر رکھا ایک نظر مقابل پر ڈال کر وہ سائٹ سے گزرتا چلا گیا سسکتے ہوئے اب بھی زمین پر موجود تھی کہ اگدم کندے پر کسی کے لمس اور خوشبو کا احساس اس کی جان کو مکمل طور پر ہلا گیا میں نے کہا تھا کے قریب ہونے کا یقین گلا گیا جھٹکے سے اس نے کندے سے ہاتھ ہٹایا اور تیزی سے کھڑی ہوئی سامنے موجود شخص کو دیکھ کر منتحہ کی دنیا تھمی تھی اس کا درد دردگر اس کا مسیحہ اس کی زندگی اس کے سامنے اپنے مقصود انداز موجود تھا منتحہ کا ہاتھ گازان کے چہرے کے جانے پڑا اپنی آنکھوں پر اسے شاید اب بھی یقین نہیں آیا تھا گازان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے گال پر رکھا ہاتھ پر داڑی کی چوبن سے اس کو جیسے یقین آیا تھا گزے سے اس نے ہاتھ ہٹانا چاہا لیکن گازان صدیقی کی گرفت مضبوط تھی چھوڑے کیا لینے آئے ہیں ابھی مری نہیں ہوں جو آپ یہاں آ پہنچیں گازان نے ہلکا سا ہاتھ دبایا اور سرد انداز منتحہ کو گھورا آج بھی وہ اس کی سرد نظروں سے سہمی تھی ہاتھ ابھی وہ گازان کی گرفتے سے نکالنا چاہ رہی تھی اس کا ہاتھ تھامے وہ اسے ڈریسر کے قریب لائیا چیئر پر بٹھا کر خود وارڈ روک کی جانے پڑا اس میں سے ایک ہلکے گلابی رنگ کا سوٹ نکال کر منتحہ کی جانے بایا میں کچھ نہیں پہنوں گی اور نہ کہیں جاؤں گی آپ اپنے بھائی کو سنیں سینے سے لگا کر رکھیں منتحہ فوراں چیئر سے اٹھ کر بولی بیوی آپ آج مجھے مجبور مت کریں کہ بات ادھری چھوڑ کر اس نے منتحہ کا حواظ باختہ چہرہ دیکھا اٹھریس بدل لے ہم اپنے گھر جا رہے ہیں انکار کی ذرا سی بھی گنجائش باقی نہیں ہے ورنہ انجام کی ذمہ دار آپ خود ہوں گی منتحہ اس کا سرد انداز دیکھ کر اٹھریس لیے واشروم کے جانے بڑی سادہ سا گلابی سوٹ پہنے وہ باہر آئے اس کو ڈریسر پر بٹھا کر اپنی پاکٹ سے اس نے جھمکے نکالے اور منتحہ کے کانوں کی زینت پنایا منتحہ کی حیرت بجا تھی یعنی وہ مکمل تیاری کے ساتھ آیا تھا یقدم اسے اپنی شادی کی رات یاد آئی اس دن بھی اپنی مرضی کے خلاف گازان کی بات مانتی چلی گئی تھی آج بھی یہی ہوا تھا نا چاہ کر بھی وہ گازان کا وہاں روکم مان رہی تھی سامنے موجود ٹیبل پر پڑی لپسٹک میں سے ایک اٹھا کر منتحہ کی جانی بڑھائی منتحہ نے اسے مٹھی میں دبایا پورے ایک مہا بعد ہار سنگار اس کی زینت بنا تھا گازان اگر اس ایک مہا اس کا حلیہ ایک بار ملاحظہ کر لیتا تو شاید منتحہ دوبارہ کبھی ایسا حلیہ نہ اپناتی لگائیں ذرا سا جھک کر اس نے منتحہ کو ہوش کی دنیا میں پٹکا اس کو خاموش دیکھ کر اس نے لپسٹک لے کر اس کے ہونٹوں پر لگائے اس کے لمس کو محسوس کرتے آج منتحہ کی آنکھوں میں آنسو تھے جسے گازان نے آنکھ ہونٹے سے رگر کر دور کیا بینہ کچھ بولے آپ میرے ساتھ گھر جائیں گی زبردستی مجھے پسند نہیں ہے لیکن اگر آپ نے جانے سے انکار کیا تو میں وہ بھی کر گزروں گا ڈوبٹہ شانوں پر فیلا کر اسے کندوں سے تھام کر باہر کی جانی بڑا میں اندر نہیں جاؤں گی وہ ہمدان اندر ہے جیسے جیسے گھر قریب آ رہا تھا منتحہ کے وجود میں بیچن ڈوڑ رہی تھی گھر کے قریب گاڑی کو رکھتے دیکھ کر منتحہ آخر بول ہی پڑی آپ کا گازان آپ کے ساتھ ہے آج آپ کو کوئی بھی کچھ نہیں کہہ پائیں گا منتحہ کا ہاتھ تھام کر وہ لاؤنچ میں داخل ہوا جہاں ہمدان کاؤنچ پر لٹا سامنے ایل ایڈی کی جانے متوجہ تھا دو دن سے نہ جانے اسے کیوں ہمدان کا رویہ کچھ الگ الگ لگ رہا تھا اس کا رات کو لیٹ گھر آنا اور اس کی باتوں کا سلسلی سا جواب دینا ہمدان کو کچھ الگ احساس دلا رہا تھا اس لئے وہ دو دن سے گھر میں ہی قید تھا گازان کو منتحہ کے ساتھ گھر میں داخل ہوتے دیکھ کر ہمدان کی سٹی اگدم گم ہوئی اپنی آنکھوں پر اسے شبہ ہوا بھائی بھابی منتحہ گازان کے پہلو سے لگی اور سختی سے اس کا ہاتھ تھاما اس کے ہاتھ پر دباؤ ڈال کر اس نے منتحہ کو اپنی موجودگی کا حساس دلایا موم اچھی آواز میں اس نے سمرین پیگم کو پکارا وہ جو اوپر لاؤنچ میں تھی گازان کی آواز سن کر فوراں نیچے کے جانے پڑی سامنے منتحہ اور آبان کو دیکھ کر گوئے ان کے دل کی کلی کھلی منتحہ میری بچی تیزی سے اس کے قریب آ کر انہوں نے اسے سینے سے لگایا مجھے یقین تھا گازان تمہیں یہاں ضرور لائے گا میرا بیٹا آبان کو گوت میں لے کر انہوں نے اس کے گال پر لب رکھے اپنے گھر میں آ کر آبان کے جھرے پر بھی رونک بہال ہو چکی تھی بوہ آبان بابا کو کچھ دیر کے لیے باہر لے جائے بوہ کو آبان کو دیتا اس نے انہیں جانے کا اشارہ دیا ہمدان اب بھی زکتے سے کی قیفیت میں کھڑا تھا گازان کو دیکھ کر آج جسے وجود میں سنسنات محسوس ہو رہی تھی آبان کے جانے کے بعد گازان ہمدان کے قریب آیا کیا ہوا بھائی ہمدان کے لہجے میں ڈر واضح تھا یکدم گازان کا ہاتھ اٹھا اور ہمدان کی موپر زوردار تھپر رسید کیا اس کو سنبھلنے کا موقع دیئے بغیر اس نے ایک اور تھپر اس کے موپر مارا یہ دو تھپر مجھے غلط لیٹر دینے کے لیے میری بیوی پر غلط الزام لگانے کے لیے ہمدان کے سر پر گویا ساتھوں آسمان آگ گرے اس کا مطلب گازان سارا سٹ جان چکا تھا یہ میری بیوی میری متائیں جا کو تقلیب دینے کے لیے ایک زوردار پنچ اس نے ہمدان کے گال پر مارا پیر در پر پنچ مار کر اس نے ہمدان کے مو سے کھون نکالا سمرین بیگم ایک دم چکھی گازان کیوں مار رہے ہو کیا ہوا ہے موم وہیں رک جائے آج یہ خود بولے گا بیوی یہاں آئے سہمی سی منتحہ اب بھی دروازے کے پاس موجود تھی منتحہ یہاں آئے گازان کی بلند آواز سن کر منتحہ فوراں آ گیا ہی یہ آپ کا مجرم ہے اس کو سزا دینے کی حقدار بھی آپ ہیں آج میں آپ کو بالکل نہیں رکوں گا ہر ظلم کا بدلہ آپ نے لینا ہے ہر ایک ظلم کا اپنے لہجے سے سے باور کراتا وہ منتحہ کو حمد فراہم کر گیا منتحہ کی آنکھیں اس کا چہرہ دیکھ کر ایک دم لال ہوئی عذیت کا ایک ایک لمحہ منتحہ کے دل و دماغ میں روشن ہوا ایک زوردار تھپڑ اس نے حمدان کی موہ پر مارا کیا بگاڑا تھا میں نے تمہارا کیا سیب یہ قصور تھا کہ تمہیں تمہاری بدتمیزی پر تھپڑ مارا تھا محض اس لیے کہ تم نے میری زندگی برباد کرنے میں کوئی قصر نہیں چھوڑی تھی گازان اسے میں نے مول میں تھپڑ مارا تھا کیونکہ اس نے میرا ڈپٹہ کھیچا تھا اس شخص نے اس تھپڑ کے لیے مجھے پانچ سال عذیت دی میں محض اس لیے خاموش رہی کہ گھر کا ماہول خراب ہوگا لیکن یہی میری نااقلی تھی ایسے شخص کو گھر میں رکھنے سے ہی گھر کی عزت خراب ہوتی ہے موم آپ کا بیٹا قاتل ہے ریپسٹ ہے اس سفید لیپاس میں ایک دریندہ چھپا ہے منتحہ کی جانب دیکھ رہا تھا یہ جھوٹ بول رہی ہے موم ایسا کچھ نہیں ہے بکواس مت کرنا ورنہ یہیں زمین میں گار دوں گا ہمدان کے موہ پر ایک اور پنچ رسیٹ کر کے اور سکتی سے گویا ہوا لائبہ اندر آؤ گازان کی موہ سے لائبہ کا نام سن کر مزید رونگٹے کھڑے ہوئے لائبہ سامنے لائبہ کے ساتھ پولیس دیکھ کر اس کی گھگی بندی اور حیرت سے آنکھیں اس وقت پھٹی جب شانی کو بھی اس نے اندر آتے دیکھا شانی سرگوشیہ نے انداز میں کہکس نے شانی کی جانب دیکھا جو اس پر ایک نظر ڈال کر رکھ موڑ گیا موم یہ قاتل ہے اس ظالم شخص نے اتنے گناہ کیے ہے کہ شیطان بھی اس سے پناہ مانگے یہ اتنا گلیش شخص ہے کہ حرام حلال کی تمیز بھی بھول چکا ہے ہمدان مجھے افسوس ہوتا ہے کہ میں تمہارا بھائی ہوں بھائی تمہارے جیسے ہوتے ہیں تو میں بینہ بھائی کے ہی اچھا تھا کس چیز کی کمی تھی کیوں گناہوں کا راستہ چھنا تم نے کیوں کیا تم نے ایسا بولو ہمدان ہمدان کا گریبان جکڑے وہ تیش زدہ انداز بولا ہمدان میری تمام تر محبت تم نے پل بھر میں نفرت میں بدل دی میری محبت کا اگر مجھے سیلا ملنا تھا تو میں کبھی تمہیں خود کے قریب نہیں کرتا یہ ایک مہا میری حمد ہے جو میں نے اپنی بیوی کے مجرم کو گھر میں برداشت کیا موم یہ اپنی بھابی کے ساتھ ہی بات ادوری چھوڑے اس نے سمرین بیگم کے جانب دیکھا جی آنٹی ہمدان نے ہی تمام گناہ کیے ہیں بھابی کی زندگی برباد کرنے والا کوئی اور نہیں ہمدان ہی ہے شانی کی آواز سن کر ہمدان نے گویا دانت پیسے سمرین بیگم کا رنگ یقنام فک ہوا سینے پر ہاتھ رکھ کر وہ ایک طرف ڈھے سی گئی گازان فورا ان کے جانب بڑا موم ہمت نہیں ہانی اپنے گھر کے مجرم کو آج آپ نے سزا دینی ہے سمرین بیگم کو لے کر وہ ہمدان کے قریب آیا جن کے آنکھوں میں آنسوں نمائی تھے مجھے شرم آتی ہے کہ تم میرے بیٹے ہو کیا بگاڑا تھا منتحہ نے تمہارا کیوں کیا اس بچے کے ساتھ ایسا اتنی گلازت کی میں اس کو مار دینا تھا تھا کیونکہ یہ میرے بھائی کی قریب تھی جو بھی میرے بھائی کی قریب ہوگا اسے میں جان سے مار دوں گا مار دوں گا میں سب کو آج بھی میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا میں مار دوں گا یک دم وہ منتحہ کی جانب بڑا یک دم وہ چکتی گازان کے پہلوں میں چھپی ہمدان گازان نے اس کے گلے سے جکر کر اس پر دباؤ بڑھایا میری بیوی کو ہاتھ لگانے سے پہلے ہی میں تمہیں اس دنیا سے بھیج دوں گا پولیس آفیسر تیزی سے آگے آیا گازان کے جنگل سے آزاد کیا چھوڑے پولیس آپ قانون کو ہاتھ میں مت لے ہمدان کے ہاتھ پر ہتھکڑی لگائے اسے لے باہر کے جانب بڑھے بھائی میں آپ سے پیار کرتا ہوں آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں بھائی مجھے ماف کر دیں یہ عورت جھوٹی ہے جھوٹ ہے سب میں نے کچھ نہیں کیا چیختہ چلاتا اور بار بار پیچھے مڑ کر گازان کو پکار رہا تھا لیکن کانسٹیبل اسے سکتی سے تھامے باہر کے جانب بڑھ گیا سمرین بیگم یکدم سوفے پر ڈھے گئی اور فوٹ فوٹ کر روئی مجھے یقین نہیں آتا ہمدان اس حد تک گر چکا تھا کوئی اتنا ظالب کیسے ہو سکتا ہے میرا اپنا بچھا موم میں ہوں نا سمرین بیگم کا ہاتھ تھام کر اس نے محبت سے بھرپور لہجے میں کہا مجھے معاف کر دو منتحہ میرے بیٹے کے وجہ سے تم اتنی عذیت میں گری ہاتھ جوڑ کر وہ شدت گریہ سے بولی نہیں موم اس سب میں آپ کا کوئی قصور نہیں آپ ہاتھ مر چھوڑے منتحہ نے فوراں ان کے ہاتھ تھامے لائبہ بھی تیزے سے آگے بڑی منتحہ معافی تو مجھے بھی تم سے مامنی ہے تمہیں تکلیف دینے میں میرا بھی بہت ہاتھ رہا ہے نہیں لائبہ تم نے اس رات مجھے بچا کر تمام گلتیوں کا کفارہ ادا کر دیا ہے تم بھٹکی ضرور تھی لیکن تم سور بھی جلد گئی لائبہ کی آنکھوں سے آنسو بہے جسے منتحہ نے اپنے ہاتھوں سے صاف کیا تھا کب تک ناراض رہے گی کیا یہ گصہ ختم نہیں ہوگا کیا اپنے گازان کو مزید تڑپانے کا ارادہ ہے آج آخرکار گازان نے منتحہ کو گھیری لیا تھا دو دن سے دامن بچاتی اسے پارٹ انداز میں گازان کے ساتھ رہ رہی تھی سارا وقت تو سمرین بیگم کے کمرے میں گزار دی آدھی رات کو کمرے میں لوٹ دی گازان بظاہر سوتا بن کر اس کی تمام حرکات اس سکنات دیکھ رہا ہوتا فیلحال وہ اسے اسپیس دینا چاہتا تھا لیکن دو دن میں ہی اس کی ہمت جواب دے چکی تھی بازو سے جکرکرس نے منتحہ کو بیٹ پر بٹھایا آبان آج سمرین بیگم کے کمرے میں موجود تھا گازان چھوڑ دے میں آپ سے زد نہیں کہ لگانا چاہتی آپ کا کیا اعتبار آپ مجھے اطلاق دے دے الفاظ تھے یا زہر میں ڈوبے تیر جو گازان کے وجود میں دھس گئے نہیں میری جان دوبارہ یہ لفظ مو سے مت نکالنا گازان مر جائے گا اگر گازان کو کچھ ہوتا تو کیا منتحہ جی پاتی بولے منتحہ جی پاتی وہ تو اسی وقت مر جاتی گازان آپ نے مر اعتبار کیوں نہیں کیا کیوں بچانے نہیں آئے کیوں مجھے اکیلا کیا جانتے تھے میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی پھر بھی جھٹک کر چلے گئے کیوں کیا تھا اگر دمو چیکھی گازان محض خاموش رہ گیا گازان میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ آپ مجھ پر ہاتھ اٹھائیں گے جیتے جی مار دیا اپنے مجھے اپنے ہاتھ چھڑوا کر وہ شدت سے روتے ہوئے بولی گازان اس کے قریب دراز ہوا ازکر وہ کپی جانب کر کے ہاتھوں کے پیالے میں منتحہ کا چہرہ لے کر اس نے اپنا سر منتحہ کے سر کے ساتھ چوڑا تکلیف اگر آپ کو دی تھی تو خود بھی تکلیف پرداشت کی کٹھن وقت اگر آپ نے میرے بغیر گزارا ہے تو میں نے بھی یہ وقت دگنی کٹھن سے کٹا ہے آپ کو مار کر میں نے خود کو ڈبل سزا دی ہے اور کس نے کہا مجھے آپ پر اعتبار نہیں تھا خود سے زیادہ اعتبار ہے لیکن دوکھ اس پاتھ کا تھا کہ اتنے سال محبت چاہت اعتبار دینے کے باوجود آپ نے مجھ پر اعتبار نہیں کیا قسم نبھاتی رہی کم از کم کبھی کوشش تو کی ہوتی کی تھی کوشش لیکن آپ نے سنا نہیں اتنی کوشش کی لیکن آپ نے ہر بار خاموش کروایا منتح شدت سے بولی جانتی ہیں یقدم تصویریں دیکھ کر مجھے لگا تھا میری جان نکل گئی ہے یہ سوچ ہی میری جان نکال گئی کہ آپ کسی کے نکاح میں تھی اگر وہ شخص آپ کو نہ چھوڑتا تو نجانے آپ میری دسترس میں کیسے آتی یہ خیالی جان لیوا تھا کہ آپ کسی کی منکوہاں تھی خود کو دی ہے سر جوڑے وہ دیوانے آٹھ ایک دوسرے کے زخموں پر مرہم رکھ رہے تھے آپ وہاں کیوں نہیں آئیں اتنا پکارا تھا لیکن آپ نے ایک پکار نہیں سنے آپ نے کہا تھا کہ کازان صدیقی اپنی بیوی کی حفاظت کرنا اچھے سے جانتا ہے تو کیوں نہیں کی میری حفاظت بولے کیوں نہیں کی کیوں مجھے اس شخص سے بچانے نہیں آئیں آواز رو کر حد درجے بھاری ہو چکی تھی آپ کو تلاش کرتے ہوئے ہی میں پاگل ہو رہا تھا جانتی ہے آپ کے جانے کے بعد ایک منٹ بھی سکون سے نہیں رہا آپان کی حالت مجھے آپ کے گھر کے جانب لے آئی ہمدان نے اتنی غلط فہمی پیدا کی تھی کہ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ میں کیا کروں جانتی ہے منتحہ مجھے اس لیٹر پر یقین نہیں آیا تھا اتنے سالوں میں یہ تو جان چکا تھا کہ آپ کبھی ہر دھرمی نہیں دکھا سکتی اسے ایک ماہ میں پل پل ٹڑپا ہوں آپ کی قربت آپ کی آواز کے لیے ترسا ہوں کہ اپنے گازان کو معاف نہیں کریں گی منتحہ کر اوبرو کیے ہاتھوں کے پیالے میں منتحہ کا ٹہرہ لیے وہ دلگیر اندازم بولا گازان کے ہاتھ پر اسے ایک خردور پن کا احساس ہوا اس کا ہاتھ سامنے کی اس نے ہتیلی کی جانب دیکھا جہاں پر سٹیجز کے نشان واضح تھے گازان یہ کیا ہوا ہے کیسے ہوا ہے اس کے ہاتھ پر لمس بکھیرتی وہ شدت سے بولی اور روئی اپنی روح کو تکلیف دی تھی پھر یہ ہاتھ سلامت کیسے رہتا اس کے گال پر لب رکھ کر اس نے تھپڑ کے احساس کو مٹانا چاہا اس گال پر میں نے تکلیف قائم کی اب اسے میں ہی ختم کروں گا دوبارہ گال پر لب رکھ کر اس نے منتحہ کو سینے سے لگایا کبھی بھی مت سوچئے گا کہ گازان نے آپ پر اعتبار نہیں کیا گازان کو اپنی بیوی پر خود سے زیادہ یقین ہے منتحہ سے گازان کا وجود ہے اور گازان سے منتحہ کا وجود ہے آدھی بات منتحہ نے گھر کر اپنے بازو گازان کے گر ہائل کیے اے دور ہٹو میرے بھائی سے بھائی آپ میرے ہو صرف میرے ہتکڑیوں میں جگڑا وہ سامنے نادیدہ وجود سے بولا چند دن پہلے ہی جیل سے وہ پاگل کھانے داخل ہوا تھا وہاں کافی مجرموں کو وہ اپنے اعتب کا نشانہ بنا چکا تھا گازان نے اسے یہاں داخل کروایا تھا کیونکہ اس کا وجود سب کے لئے نقصان بن رہا تھا سارا دن وہ دوسروں کو نقصان پہنچا کر اپنی بیوڑیو سے ہی وہ خود کو زخمی کر لیتا اس کا پاگلپن ہر درجے بڑھ چکا تھا لوڑ کھڑا کر اٹھ کر وہ سامنے دیوار کی جانب آیا جہاں گازان اور منطحہ کو تصور کر رہا تھا دیوار پر اس نے زوردار انداز پر اپنا سر مارا خون کا ایک فوارہ سر سے فٹا اے دور ہٹو میرا بھائی ہے ہاتھوں موجود بیڑیوں کو اس نے زور سے اپنے پیٹ پر مارا اس پر لگے لوگ حمدان کے پیٹ میں گھبے بار بار وہ بیڑیا اپنے پیٹ پر مار رہا تھا اور اوچی آواز سے کازان کو پکار رہا تھا بھائی میرے ہو صرف میرے ہو بیڑیا پیٹ پر مار مار کر وہ ایک دم زمین پر گرا سر سے نکلتا خون اور پیٹ پر بیڑیوں کے وارنے حمدان کی رہی سہیں سانسیں بھی کھیچی آخری ہچکی لے کر وہ آج حرام موت کو گلے لگا گیا تھا منتحہ سلطان کیے بددعا بھی قبول ٹھہری تھی آج ایک اور مجرم اپنی زندگی ہار چکا تھا حمدان صدیقی کا جنون دیوان کی آج اس کو لے کر ڈوب چکی تھی وقت نے ثابت کر دیا تھا کہ ہر چیز ایک حد میں اچھی لگتی ہے حد سے باہر چیز نقصان کا باز ہی بنتی ہے اور حمدان کی بڑی ہوئی جنونیت آج اسے حرام موت میسیج ہے تمہارے لئے لائبہ کو اپنا لو یہ میری التجہ سمجھ لو یا پھر میری زندگی سے دور جانے کا وسیلہ کیونکہ جب تک تم یہاں رہے نہ تم سکون میں رہو گے نہ میں رہ سکوں گی ولی کو ایک ماں کی ضرورت ہے اور تمہیں ایک ہم سفر کی اور جہاں تک معافی کا سوال ہے میں نے تمہیں معاف کیا میرے شوہر نے جب میری کتہیوں کو معاف کر دیا تو میں کون ہوتی ہوں کسی کو سزا دینے والی لائبہ کو اپنی زندگی ملا کر تم میری ذات پر ایک احسان کر دو اور یہاں سے دور چلے جاؤ امید کرتی ہوں تم میری آخری التجہ مان لوگیں معافی کا لفظ حاشر کے دل کی دھڑکن رو گیا بار بار میسیج پڑھتا ہوں خود کو یقین دلا رہا تھا کہ منتحہ سلطان نے اسے آج رہائی دے دی ہے اس کو گھٹن زدہ آج ان کو رشتہ ازدواج میں بندے پانچ ماہ ہو چکے تھے اگلے مہینے وہ کراچی شفٹ ہو چکا تھا سیٹ اپ کے بعد وہ لائبہ سے ایک چھوٹی سی تقریب میں نکاح کے بندن میں بندہ تھا ولی نے لائبہ کو بہت جلد قبول کیا تھا شاید وہ بھی ماں کی تلاش میں تھا حاشر آ جائے تینوں چلتے ہیں نہیں تم چلو میں آپ دونوں کو دیکھ رہا ہوں حاشر کے بازوں میں ہاتھ ڈال کر وہ اسے لیے آگے بڑھی آپ کے بگر ایک قدم اٹھانا بھی میرے لئے ممنوع ہیں اس کی آنکھوں میں دیکھتی وہ شدت پسندی سے بولی حاشر بدکت مسکر آیا چلو اس کے ہاتھ پر لب رکھ کر اس نے قدم آنگے بڑھائے جلد یہ بدے نکاح کی طاقت ان دونوں کے رشتے میں محبت بھرنے والی تھی ماریا میں دوبارہ مامو بن چکا ہوں لیکن دوبارہ بابا نہیں بن پایا کتنی شرم کی بات ہے آفاق کے معصومیت سے کہنے پر اس نے آنکھیں پھیلا کر آفاق کو دیکھا آنکھیں مت پھیلا دیکھو عریبہ عشر کے بھی دو نمونے ہیں اور ایک میں سنگل آفاق ہنین پاس ہی بیٹھا ہے پانچ سالہ ہنین اپنی کلر بک کے جانب متوجہ تھا ماما پاپا ٹھیک کہہ رہے ہیں سب کے دو دو بی بی ہے لیکن میرے پاس ایک بھی نہیں ہے مجھے بھی ایک بھئیہ چاہیے ماریا کیلئے تو آج چاہت جھٹکے کا دن تھا دیکھ لو ماریا اب میں نے کچھ نہیں بولا تمہارا بیٹا بھی یہی چاہتا ہے آفاق یہ آپ دونوں کی ملی بھگت ہے صدر جائے ورنہ آگا جان کو شکایت لگاؤں گی لو آگا جان یہاں کہاں سے آگئے یہ ہم دونوں کی بات ہے تیسرا فریق کچھ نہیں کر سکتا اس کے موپر ہاتھ رکھا اس نے آفاق کی زبان رکھی بہت خراب ہو چکے ہیں ایسی باتیں کون کرتا ہے میں کرتا ہوں اور کون کرے گا آفاق ماریا نے سکتی سے اس کے دل کے مقام پر مکہ مارا آفاق نے موقع سے فائدہ اٹھا کر اسے اپنے اوپر گرائیا آفاق ہنین روم میں ہے اس کو دونوں ہاتھ سے مارتی وہ آفاق کے اوپر سے اٹھنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی لیکن آفاق کی مضبوط باہوں نے ہر کوشش کو ناکام بنایا تھا آبان بیٹا آپ کو دادو بلا رہی ہے جاؤ جلدی سے وہ آپ کے لئے کینڈیز لائی ہے آبان کو پٹکارکس نے اسے باہر بھیجا منتحہ اس کی چالا کی سمجھ چکی تھی غازان دور رہی ہے کوئی بہانہ نہیں چلے گا ہر مرتبہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر پلیٹ آتے ہیں آج کے بعد میں بلکل بھی ریڈی نہیں ہوں گی اور نہ ہی آپ کی لائی ہائی ہیلز پہنوں گی منتحہ کی معصوم دھمکی بھی غازان کے ماتھے پر بل نمائع کر گئی منتحہ کو تیزے سے کھڑا کر کے کامر کے گرد بازو حیل کیا اسے اپنے روبرو کیا میں بھی دیکھتا ہوں میسیس غازان ستی کی کیسے میری بات نہیں مانیں گی منتحہ کے گال پر لب رکھ کر اس نے منتحہ کی جان لبوں پر اٹکائی مہینے گزر گئے تھے لیکن آج بھی وہ گال پر رب رکھ کر اس تھپڑ کا احساس مٹانے کی کوشش کرتا تھا جاتی ہے نا مجھے جس چیز سے چڑھیں اسی چیز کی دھمکی دیتی ہے ناک چڑھا کر اس نے منتحہ کا ناک کھیچا آوچ یہ کیا کر رہے ہیں اتنی زور سے کھیچا دیکھیں ریڈ ہو گئی ہے سوری چانہ بس غصہ آ گیا تھا اس کے ناک سے ناک رگڑ کر وہ آہستگی سے گویا ہوا آج عبرش کارٹ میں سوئے گی ورنہ میں اسے موم کے کمرے میں دے آؤں گا بی بی کارٹ میں لیٹی چند مہاں کی عبرش کو محبت پانچ نظر سے دیکھ کر کہا گازان منتحہ نے آنکھیں پھیلائے یہ کیا بات ہوئی یہ وہی بات ہے جو آپ روز میرے ساتھ کرتی ہیں عبرش کو لے کر سو جاتی ہے اور میں انتظار کرتا رہ جاتا ہوں کہ میری ان باہوں کو میری بیوی کی قربت نصیب ہوگی لیکن آپ تو خوابِ خرگوش کے مزے لے رہی ہوتی ہے اوف گازان اب صدر جائے اتنے سال بید گئے ہیں لیکن آپ کی دیوانگی کم ہونے کی بجائے بڑھتی جا رہی ہے یہ دیوانگی یہ عشق انتہا تک جائے گا آپ کا یہ خوبصورت چہرہ میری دیوانگی کو انوکھی رمز تک پہنچا رہا ہے گازان کی زندگی میں منتہا اس کی اول ترجی ہے باقی ساری چیزوں کی حیثیت بات میں آتی ہے اب جلدی سے ریڈی ہو جائے ورنہ دیر ہو جائے گی اور آپ کی شکایت حاضر ہو جائے گی اور کتنا ریڈی ہونا ہے منتہا نے حیرت سے آنکھیں فیلائی جتنا میں چاہوں گا اس کی لپسٹک مسل کا اس نے گویا اشارہ دیا تھا یعنی اسے یہ کلر پسند نہیں آیا تھا اوف گازان آپ کی عادت بہت بری ہے بگاڑی بھی آپ نہیں ہے بالوں کو کیچر سے آزاد کر کے وہ اب رش کو گود میں لیے باہر کے جانب بڑھ گیا یہ بھی ایک اشارہ تھا کہ بال پیارے نہیں لگ رہے ہیں منتہا جھنڈلائی سی دوبارہ ڈریسر کے جانب بڑھ گئی میں منتہا سلطان زندگی سے بھرپور لڑکی جو رنگوں کی دیوانی تھی جو اپنے محرم کی دیوانی تھی لیکن اسی محرم نے سر کی چادر چھین کر رنگوں کو محبت سے دور کر دیا زندگی کے معنی بدل دیے گئے موت کی خواہش دل میں جگائی عشق مجھے اس وقت بدعا کی معنی لگا تھا لیکن کازان صدیقی کی محبت اس عشق کو دعا میں بدل گیا بے رنگ دنیا میں کازان صدیقی اپنی محبت کے گہرے رنگ بھر گیا رنگوں کو زبردستی میری زندگی میں ڈال کر وہ مجھے اپنے عشق میں گرفتار کر گیا مجھے اپنی ذات کا مان دے کر اس نے گویا مجھے خود سے باندھا ہے آٹھ میرے روم روم کہتا ہے اعتبار کی حد گازان صدیقی پر ختم ہے اور یہی سچ تھا کہ اعتبار کی حد گازان صدیقی پر ختم تھی اس شخص کا اعتبار ہی میری زندگی کا حاصل ہے ایک بات اکثر میرے ذہن میں حلچل مچاتی ہے اگر حاشر کو میری پسند سے نفرت تھی تو میں اس کی پسند کیوں نہیں اپنا سکی لیکن گازان کی پسند کو میں نے جی جان سے قبول کیا کیا میری محبت میرا سچائش گازان کے لیے تھا اس بات کا ذکر میں خود سے کرنے سے بھی گھبراتی ہوں کہ کہیں میری محبت کو میری ہی نظر نہ لگ جائے منتحہ اگر آج زندہ ہے تو گازان کے لیے گازان نہیں تو منتحہ کچھ بھی نہیں میں گازان سے دکھی اپنی ذات میں گم انفرادیت پسند شخص جسے جلد کوئی چیز پسند نہیں آتی لیکن وہ ایک چلبلی سی لڑکی پر دل ہار گیا اس لڑکی نے اس حد تک خوار کروایا کہ اس کے گھر تک جانے کی نوبت آگئی اپنی تربیت سے ہٹ کر کام کر گیا اس کو پانا میرے لیے چاند کو حاصل کرنے جیسا تھا وہ میری زندگی میں آئی گویا میری زندگی کو ایک نئی رمز دے گئی ہر صفت ہے اس لڑکی میں لیکن اعتبار کے معاملے میں وہ کمزور ہیں حاشر کے بہتبائی آج بھی اسے اعتبار کرنے سے رکھتی ہیں خدا اور اس کے محبوب کے بعد وہ میرے لیے اولین ترجی ہے اس لڑکی کے لیے میں نے اپنے بھائی کو خود سے دور کر دیا کیونکہ میں نے وعدہ کیا تھا جو چیز اس کے لیے نقصان کا باس ہو اسے میں دور کر دوں گا حمدان کی یاد دل کے کونے میں اب بھی موجود ہے لیکن منتحہ کے سامنے اس کا ذکر کر کے میں اپنی روح کو تکلیف نہیں دے سکتا وہ روح ہے میری اور روح کی تکلیف انسان کبھی برداشت نہیں کر سکتا حاشر علی حمدانی انا پرست رنگوں سے نفرت کرنے والا شخص اپنی محرم پر ہی بیعتباری کر گیا میری ذرا سی بیعتباری اس لڑکی کو مجھ سے جدہ کر گئی شاید میں اس چاند صیرت لڑکی کے قابل نہیں تھا کہ اللہ فاق نے مجھے دیکھ کر وہ چیز مجھ سے دور کر دی پاس تھی تو اس کی قدر نہیں تھی اور جب دسترہ سے دور گئی دل نے اسی کی تمنہ شدت سے کی برسو میں نے انا پرستی میں گزارے اور جب حقیقت کا ادراک ہوا میں خود سے نظر ملانے کے قابل نہیں رہا آج بھی دل کے کونے میں اس کی محبت سر پٹکتی ہے لیکن اس محبت کو دل کے کونے میں دبائے آج لائبہ اور ولی کو بھرپور وقت دیتا ہوں لیکن جو محبت منتح سلطان کے لئے ہے وہ شاید لائبہ کے لئے ممکن نہیں ہے اس راز کے ساتھ مجھے تا عمر لاحاصل جینا ہے کیونکہ کچھ چیزیں پڑھنے کی صلاحیت بھی ہر شخص میں موجود نہیں ہوتی خط شدہ یار میں نے اتنا سارا پڑھ لی کہ اب تو میری آواز بھی مجھے پڑھنے سے منع کر رہی کہ اب مت پڑھ بہت پڑھ لیا پوری کہانی مجھے بہت ہی خوبصورت لگی بہت اچھی لگی آپ لوگوں کو کیسے لگی کمنٹ باکس کے ذریعے اپنی رائے مجھ سے ضرور شیئر کیجئے گا پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ خدا حافظ